हेलो डियर मैं भुतेश आपका इवन कोचिंग सेंटर यूट्यूप चैनल पर बहुत बहुत वैलकम करता हूँ उमीद है कि आपकी जो पढ़ाई है बढ़िया चल रही होगी यह जो वीडियो है यह time and distance के लिए अपने SSC के जितने भी एक्जाम है और SSC के जैसा से ले बस जिस भी एक्जाम में आता है तहे वो banking के एक्जाम हो concept same है CDS के एक्जाम हो state के एक्जाम हो जैसे UP Police का बिहारदारोगा का प्रियाना के एक्जाम CSET का एक्जाम जितने भी एक्जाम है उन सभी के लिए यह एक रामबान वीडियो होगी mainly SSC exams को mind में रखके बनाए गई है मैं SSC के लिए पढ़ाता हूँ लेकिन कितने बहतरी न तरीके से आपको इसके अंदर पढ़ाया गया है जो वहाँ पर मिलता है complete वो सारे का सारा time and distance यहाँ पर है जो भी अपने batch के अंदर chapters होते हैं ऐसे ही सारे chapters होते हैं उन में से एक chapter time and distance का मैं complete यहाँ पर दे रहा हूँ यह आप gift माल लो मेरी तरफ से जो भी अपने YouTube के students उन सभी ठीक है complete time and distance का मतलब यह है कि इसी के अंदर जो अपना time and distance है उसके कई portions होते हैं जैसे normal time and distance के concept होगे हर तरह के question होगे और problem on trains जनरल इस नाम से famous है अदर्वाइस यह relative speed का concept है result and speed का concept boat and stream नाम से famous है जो races है मतलब time and distance के अंदर जितनी भी चीज़े है वो सारी इसी वीडियो के अंदर है clear है और यह मैं guarantee से कह सकता हूँ मैं online internet के प्रे guarantee लेकर कर रहा हूँ यह the most efficient video है time and distance की ठीक है यह बिलकुल relevant होगी हम irrelevant चीज़े नहीं करेंगे और मैं आपको fastest methods बताऊंगा और easiest method जो fastest methods में मैं आपको बताऊंगा आपको चीज़े रटनी नहीं पढ़ेंगी मैं आपको practically समझाऊंगा आपको मजा आएगा आ और यह सब करना पड़ेगा आपको मजा आएगा कि सर और पढ़ाओ और पढ़ाओ ठीक है और आपको बिलकुल zero level से लेकर अगर आपने पहले time and distance बिलकुल भी नहीं पढ़ा और बिलकुल 100% तक इसके अंदर आप expert हो जाओगे ठीक है मेरे भाई इसलिए most efficient बिलकुल relevant एक और की वीडियो है ठीक है आपने जस्ट क्या करना है time and distance के लिए just repeat this content ये जो वीडियो है और इसके साथ मैं आपको PDF भी दूँगा उन सारे questions की इस वीडियो के अंदर है उसी order के अंदर हिंदी, English, answer की सब कुछ मैं आपको दूँगा तो time and distance कर लिया ये वीडियो आपने द content के वीचे भागते रहते हैं बलकि उन्हें वही नहीं आया होता जो उन्होंने एक बार कर रखा है ठीक है एक बार मैं आपको सारी चीज़े थोड़ी आ जाती है बार बार repeat करके और ज्यादा understanding बढ़ती है तो यहां पर मैंने word use किया है at least कम से कम ठीक है दो बार वीडियो क question के book से कहीं से भी करने की जरूत नहीं है इसके अलावा से रख मौक के अंदर आप time and distance के question कर सकते हो तारे chapter इसी तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा होता हूँ ठीक है और अगर आपको इसी तरह के और भी topic चाहिए यह भी मैं आपको free source ही बता रहा हूँ जैसे यह वीडियो course के chapters है वही एप के अंदर देता रहता हूँ वह कहां पर मिलेंगे वह मैं बता देता हूँ सारे chapter तो batch के अंदर रहते ही रहते हैं लेकिन वहां पर भी मैं देखता रहता हूँ देखो एक तो इस वीडियो की PDF आपको कहां पर मिलेगी इस वीडियो की PDF आपको मिलेगी दोस जो अपनी even coaching center की app है install नहीं करी है तो वीडियो के description में link है install कर लो SSC exams के लिए एक aic app है जिसके अंदर highest quality का free content available है free content बहुत सारा मैं देता हूँ paid content तो देते ही देते हैं platform चलता है उनसे लेकिन जो भी मैं free content भी देता हूँ उसमे highest quality का content आपको देते हैं किसी भी content में कोई भी भेद भाव नहीं करते हैं कि ये content free में दे रहे हैं तो low quality का दे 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 नहीं मैं content ही नहीं दूँगा अगर low quality का मैं बना पाए तो जो भी content आएगा top नो चाहेगा उसके लिए charge करना है नहीं करना वो लग बात है ठीक है भाई उमीद है point समझ गया आप लब हम खर्चा लगा के content बनाते हैं जो भी आपको देते हैं खुल मिलागरी ये बात है effort, खर्चा, energy, सब कुछ तो जो यूट एप के अंदर आपको YouTube PDF नाम का folder मिलेगा उसके उपर क्लिक करोगे तो June 2000 ते इस एक folder मिलेगा उसके अंदर PDF मिल जाएगी इस वीडियो की इसी नाम से time and distance complete video इसी नाम से इस folder के अंदर ठीक है और अगर आपको बाकी free topics मेरे से पढ़ने हैं तो paid course के demos यहाँ पर complete topic free मिलते हैं complete topic माल लो मैं यह नहीं है कि एक topic की दो ही वीडियो आपको दे दी मैं दो वीडियो में तो आपको impress करी लूँगा मैं है कितने साल हो गए पढ़ाते हुए है तो full मिला कर यहाँ पर क्या होता है एक पूरा chapter अगर मैं algebra दे रहा हूं तो starting से लेकर end तक पूरा algebra मैं आपको दूँगा जिससे आपको यह पता लग जाए कि हाँ मैं ऐसा पढ़ाता हूं बाकी chapter भी ऐसे होंगे तो time and distance तो आपको इस वीडियो में मिल गया बाकी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे ठीक है और जो बाकी subjects है math के लावा reasoning English उन सब का भी एक के complete chapter आपको यहाँ पर मिल जाएगा clear है यह जो अपने paid courses है उन्हीं का demo हम यहाँ पर दे रहे होते हैं ठीक है बाई वीडियो को start करते हैं बाई बिना देरी किये pen, notebook यह लेकर बैठो mood होकर बैठो बढ़िया mood में बैठो आपको मजा आने वाला हाग है ठीक है तो तियार होकर बैठो quest मत करना है वीडियो Hello dear आपका इस वीडियो के अंदर बहुत-बहुत स्वागत है इस वीडियो के अंदर हम अपना time speed and distance start करने वाले हैं तो time speed and distance का concept lecture one है उमीद है कि अब तक जो chapter आपने किये हैं कि वो सारे अच्छे से समझ में आ रहे होंगे और अगर एक अदी चीज समझ में ना आए तो आप उसको repeat करके देख रहे होंगे clear है तो pen और notebook लेकर हमेशा की तरह बैठिये अपने mood को set करके बैठिये आज time speed and distance start करेंगे और बड़े ही मज़ेदार तरिके से इस topic को हम खतम करेंगे बहुत इंटरस्टिंग topic है और इसके अंदर तीनी चीज़े है time speed और distance इनकी एक simple relation है उसी relation को अलग-लग ways में explore करेंगे अलग-लग दरिकों से देखेंगे ठीक है तो कोई खासा difficult topic नहीं है इसको माप के लिए बहुत ही आसान बना देने वाला है तो आज जो concept lecture one है उसके अंदर हम करने वाले हैं इसका जो formula है time speed and distance का और उसकी unit conversion है यह माप को सिखाऊंगा और उसके बाद बहुत सारे आसान आसान बड़ी अबड़ी असवाल करें ठीक है start करें फिर तो सबसे पहले formula formula बहुत ही basic है अगर मैं आपको यह बोलूं कि कोई बंदा जो है वो 30 km पर आर की speed से जा रहा है तो सबसे पहले तो इसका मतलब समझते हैं यह क्या है यह speed speed क्या होती है speed का मतलब है कि 30 km पर आर की per unit time में कि कितने time में बंदा कितने ही दूंत जा रहा है Speed का मतलब यह है basic कों कितनी speed से चल रहा है अगर कोई ज्यादा speed से चल रहा है बहुत तेड चल रहा है इसका मतलब कि वो कुछ time के अंदर कोई fix time ले लेते हैं कोई बंदा बहुत ही तेट चल रहा है तो एक fix time अमने ले लिया वो तेट चल रहा है तो उतनी time में काफी दूर चला जाएगा एक बंदे की speed कम है तो वो कम दूर जाएगा उतनी time तो speed का मतलब होता है distance traveled per unit time एक गंटे में कितनी दूर गया एक गंटे में अगर दो बंदों को में एक एक गंटा दूँ एक बंदा ज्यादा दूर चला जाए एक बंदा कम दूर चला जाए तो जो बंदा ज्यादा दूर चला गया उसकी speed ज्यादा है एक गंटे में वो ज्यादा डिस्टेंस कर रहा है हर एक गंटे में तुसर क्या एक गंटे में देखना है नहीं स्पीड को मेंटर पर स्रेगिंड में देख लो फिट पर स्रेगिंड में देख लो इंस पर स्रेगिंड में देख लो इंच पर आर में देख लो कैसे भी देख लो हमारी मर्च है हमने डिस्टन्स ना अपना है टाइम ना अपना है किसी भी उनिट में आप सकते हैं लेकिन हम अपने एक्जाम के इसाब से करेंगे तो स्पीड का मतलब होता है कि बंदा कितनी तेज चल रहा है यानि कि कितने टाइम में कितनी दूर जा रहा है इसका मतलब है कि एक गंटे में 30 किलोमेटर पर आर जा रहा है यह स्पीड है अगर मां आपको बता दूँ एक बंदा 30 किलोमेटर पर आर की स्पीड से जा रहा था और तो टोटल उसने तीन गंटे तक अपनी गाड़ी को चलाई रखा या तीन गंटे तक वो चलता ही रहा तो बताओ कितनी दूर चला गया होगा तो आप बोलोगे सर स्पीड का मतलब होता है कि एक गंटे के अंदर वो 30 किलोमेटर परार का मतलब है एक गंटे के अंदर वो 30 किल किलमेटर जा रहा था अगर एक गंटे में 30 किलमेटर वो जा रहा था तो ऐसे ही तीन गंटे के अंदर एक गंटे के अंदर उसने 30 km कवर किया अगले एक गंटे के अंदर उसने फिर से 30 km कवर किया तो 3 गंटे के अंदर उसने 90 km ट्रैवल कर लिया एक गंटे में 30 km तो 3 गंटे में 30 x 3 सर 90 km ट्रैवल कर लिया तो मैंने आपसे क्या पूछा था कि कितना ट्रैवल कर लिया कितनी दूर चला गया इसीज को क्या बोलते हैं कि उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया उसने कितनी दूरी टैक कर ली speed को Hindi में क्या बलते हैं, गती कितनी है, कितनी तेज जा रहा है बंदा time को Hindi में बलते हैं जी, समय तो मुझे आपको रटवाने की जरूरत है का formula, कि भीया speed का मतलब होता है कि 1 गंटे में कितनी दूर जाएगा, time का मतलब है कि भीया कितने गंटे, तो distance का क्या मतलब होएगा, speed into time, एक गंटे में इतनी दूर जाएगा और इतने गंटे तक वो चला, तो distance निकालना है, तो this into this, तो वो क्या हो जाएगा, 90, तो ये formula आपको रटवाने की ज़रूरत नहीं है, ये तो बिल्कुल इक common sense के उपर बना है, एक गंटे में एक बंदा 20 से खाता है, तो तीन गंटे में कितने खाएगा, 20, 30, 60 काज है, इतनी common sense पर बना है, अगर आप दूद की थाली लेने जारे हो, दुकान के उपर, एक दूद की थाली 30 रुपे की आती है, तो तीन दूद की थाली 90 रुपे की आएगे, उसी basic सी understanding के उपर, based ये तीनों values एक understanding है इन तीनों values के बीच में, तो clear है, ये बात समझ में आगी, distance is equal to speed into time, ये हमारा बहुत ही basic formula है, इस टोपिक का, और इसको हम starting से लेकर रहें, इंड तक यूज़ करेंगे, इस understanding को, तो इसको दिमाग में बैठा लो, जाज़े हाथ पर आम लिखवाते हैं, कई बंदे, या समझ में आगे, तो, आगे से हम इसका ये format यूज़ किया रहेंगे, distance is equal to speed into time, याने कि अगर ये तीन चीज़े आपको given है, अगर आपको इन तीन में से कोई भी दो चीज़े given है, तो आप तीसरी चीज़ निकाल पाओगे हमीशे, ठीक है, और speed is equal to, यहीं से मैं बना रहू होगे, तो speed is equal to distance upon time, time is equal to distance upon speed, यह एक ही formula है, उसी को अलग-अलग द्रिके से हम देख रहे हैं, सिंपल सी बात है, बहुत easy है, school में ये किया है, school में नहीं भी किया हो, वैसे तो हमने किया है, तो हमारी common sense भी ये कहती है, अगर किसी बंदे ने दसमीं कर ली, बारमीं कर ली, graduation कर ली, तो इतनी common sense हो जाती है, जो मैंने अभी तक आपको समझा, ठीक है, एक चोटी सी बात बता दू, starting, starting में बंदे ये भूल जाते हैं, उनको ये याद नहीं रहता, कुछ बंदों को, speed is equal to time upon distance है, distance upon time है, उनको ये confusion होती है, वैसे तो बहुत ही चोटी सी बात है, बट ये confusion भी मैं दूर कर देता हूँ, देखो, क्योंकि मैंने इसको याद करने के लिए, बच्पन में formula बनाया था, बच्पन में मैंने कैसे याद किया था, बाद में तो फिर तो common sense इतनी आई जाती है, रहे, देखो, बच्पन में मैंने ये understanding बनाई थी, कि distance हो है न, वो time से, distance हो है, वो दो चीज़ों से बना है, speedव time से बड़ा है, बड़ी चीज़ को तो divide किया जाए, इसके अंदर सारी चीज़ें है, इसके अंदर सब कुछ है, इसको मैं speed से divide करूँगा तो time आजाएगा, जो distance हो s into t ही तो है, उसको अगर मैं time से divide करूँगा, तो speed आ अदर्वाइस तो बहुत ही basic ची बात है ठीक है एक चीज हमने clear कर ली अब दूसरी चीज दूसरी चीज है जी unit conversion अब यह unit conversion क्या है सर देखो हमारे पास तीन चीज है एक तो है जी distance distance मान लो मैंने आपको बोला कि कोई बंदा 3 km distance travel कर रहा है है हमारे पास distance की generally 2 unit है वैसे तो बहुत सारी unit है लेकिन हम अपने exam के अंदर maximum जो units use करते हैं वो 2 unit use करते हैं एक तो kilometer और 1 meter ठीक है अगर मैं आपको बोलू कि distance 3 km है इसको meter में बदलो तो आप तुरंद बोल दोगे यह तो 3000 meter है 3 km जाने की 3000 meter ठीक है तो distance को distance की unit को kilometer से meter में या meter से kilometer करने में आपको कोई प्रेशा नहीं हो रही है आप बलोगे नहीं सर प्रेशा नहीं तो कोई नहीं हो रही है इसके अंदर ठीक हैसे अगर मैं आपको बोलू time mainly 3 time के unit अ 60 minute होते है 60 दूने 120 तो 120 minute हो गए अब अगर मैं आपको बोलूँ कि इसको second में बदलो seconds में बदलो तो आप बोलोगे सर एक घंटे के अंदर एक घंटे के अंदर 60 minute होते हैं और एक मिनट के अंदर 60 second होते हैं ठीक है तो 60 minute के अंदर कितने second होएंगे 60 into 60, 37 second है यानि कि एक घंटे के अंदर 36 second होते हैं ये भी मेरे खेल आपको याद ही होएगा पहले से याद होना चाहिए था बिल्कुल basic सी बात है ठीक है तो अगर मुझे घंटों को भी second में कनोट करना है तो कोई बड़ी बात नहीं है दो बार 60 से गुना करना है दो घंट बताती है अगर मुझे स्पीड को कनोट करना होए तो उसके लिए मैं आपको short cut बताऊँ कि अगर मेरे पास speed given है यहाँ पर 72 km per hour for example और मुझे इसको कनोट करना है ये km per hour में है मुझे इसको कनोट करना है मीटर पर second के अंदर तो मैं इसको कैसे करूँ को तो मैं आपको पहल हम बतल रहे हैं किलोमेटर को मीटर में कैसे बतलovyं किलोमेटर से कितने गुणा है मीटर Olahir 5000 नहीं सि से इक गन्हटा है सिकलर हजार मीटर ठीक है मैंने यहांप लिए हज़ार किकलो मुटर पर हारता किकलो मिटर की जगा ओकल्षय लिग से लिखी दिया मीटर पर सेकिंड का क्या मतलब है मीटर बटे में सेकिंड मीटर बटे में सेकिंड यहाँ पर इसको काटो ज़रा दो जीरो से दो जीरो गई दो से मैंने काटा पर गया दो से मैंने काटा अठारा पर गया ठीक है तो जब मुझे बहतर किलमेटर पर आरको मीटर पर सेकिंड मे आंसर हो जाएगा 72 into 5 by 18 meter per second, 18 चोके बहतर, 5 चोके 20, 20 meter per second, ठीक इसी परकार अगर इस meter per second को kilometer per hour में convert करना है, तो आपको 18 वटे 5 से गुना करना है, यहाँ पर 5 पर अठारा से गुना कर रहे हैं, यहाँ पर 18 वटे 5 से गुना कर रहे हैं, यहाँ पर 18 वटे 5 से गुना कर रहे में बदलना, आर को second में बदलना, यह तो मुस्किल हो जाएगा ना हमारे लिए, तो यह चीज़ याद रखेंगे, 5 पर अठारा से गुना करना, और 18 वटे 5 से गुना करना, simple है, इससे तो simple है, लेकिन यहाँ पर क्या challenge है, यहाँ पर challenge है, कि आपको याद कैसे रहेगा, मीटर और किलोमेटर में बड़ा कौन है, किलोमेटर बड़ा है वाई, एक मीटर तो इतना सा होता है, किलोमेटर बहुत बड़ा होता है, आर और second में बड़ा कौन है, घंटा बड़ा है, एक second तो छोटा सा होता है, एक गंटे में 3600 second होता है, तो बड़ी unit से कौन सी value बनी ह चोटी यूनिट से कौन सी value बनी है चोटी यूनिट से ये value बनी है तो हमें confusion है कि मैं 5 पटे 18 से गुणा करूँ या 18 पटे 5 से गुणा करूँ है तो हमारे पास दो fraction है 18 पटे 5 और 5 पटे 18 इन्हें से बड़ी fraction कौन सी है बड़ी तो ये है जिसमें numerator बड़ा है चोटी ये है जिसमें numerator चोटा है तो जब आप चोटी unit की तरफ जा रहे हो आपको ये देखना है कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ जब आप चोटी unit की तरफ जा रहे हो तो चोटी fraction से गुणा करोगे यहने कि 5 अपटे 18 से जब आप बड़ी unit की तरफ जा रहे हो चोटी unit की तरफ जाने का क्या मतलब है अगर कोई आपको बोलता है 108 km per hour को meter per second में बदलो तो मैं चोटी unit की तरफ जा रहा हूँ बड़ी unit को चोटी में convert कर रहा हूँ meter per second की तरफ जा रहा हूँ कि अगर मुझे मीटर पर सैटिन्ड को मा लोग कोई बूल रहा है कि या 60 मुटरम पर ना PSN को किलो में प्राल owners बढल डू तो मैं बड़ी यूनिट की तरफ जाओं मगा तो मैं बड़ी यूनिट की 16 किलमेटर पार है यह बात ध्यान रखो कि यूनिट का नोर्जन कैसे करना स्पीड का स्पीड वाले में इमार खाऊगे आप भी खाऊगे स्पीड को कनोट करने का आसान तरीका है सिर्फ डिस्टेंस को कनोट करना बहुत ईजीए किलोमेटर को मीटर में बदलना है अजार से डिवाइड करतो एक आर को सेगेंड में बदलना है तो क्या बोलते हैं अगर सर मिनट में भी बदलना पड़ जाए मिनट मीटर पर मिनट ऐसी यूनिट नहीं आएगी टेंशन मतलों बार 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 नहीं आएगी जब भी आएगी हम क्वेस्टन के कोडिंग डील कर लेंगे यही है जिसके में जरूरत है तो दोनों चीज़े समझ में आ गई हैं दोनों चीज़े मैं अच्छे से समझा चुका हूँ आपको फॉर्मूला भी ठीक है और यूनिट कनवर्शन भी अब हम क्या करेंगे अपनी इतनी सी नोलेज के साथ इन क्वेस्टन को करने के लिए कूद पड़ेंगे पहले मैं आसान आसान क्वेस्टन आपको करवाऊंग दिए दिरे कॉन्फिडेंस बिल्ड हो आपका कमफर्ट बने स्टोपिक के साथ हमेशा की तरह आसान आसान क्वेस्टन से स्चार्ट करेंगे फिर धीर धीर अपना लेवल बढ़ते रहें तो फिलाल आसान क्वेस्टन करेंगे और उससे पहले थोड़ासा वर्मप भी कर ले जब हम एक chapter के अंदर घुशते हैं तो उसके according source को थोड़ आशा में दिरे दिरे आपकी को warm-up करता हूँ देखो तो यहाँ पर क्या है find the missing value आपने ये missing values निकाल ली है एक बार खुद निकालो तो उसके बाद मैं बताऊंगा तो भाई हमें formula पता है की नहीं पता है distance is equal to speed into time clear है हाँ जी तो speed given है time given है तो distance क्या हुएगा distance हो जाएगा 50 into 3.5 तो 50 into 3,500 50 into 2.5 पचास का अदा 25,500 और 25, 175 175 km clear है यह बोल रहे हैं कि 50 km पर आर की speed से साड़े तीन गंटे में कितनी दूर जाएगी कोई भी चीज तो तीन गंटे में तो 500 km चली जाएगी 15 to 3 और आद दे गंटे में 25 km जाएगी जब एक गंटे में 50 km जा रहे है तो आद दे गंटे में 25 km चली जाएगी अब distance की सीज में है सर डिस्टेंस है मीटर में time की सीज में है सर टाइम है सेकिंड में तो मीटर पर सेकिंड में आएगा ना अंसर यह तो मीटर पर सेकिंड में है लेकिन निकालना है किलोमेटर पर आर में तो कैसे निकालोगे यह मीटर पर सेकिंड में है अभी जो भी है त तो बडी फ्रेक्शन यानि के 18 बुते 5 से मुल्टिपिब्लाई करेंगे हमारे पास दो फ्रेक्शन है थार बुते 5 और पस बड़्य 협ड ह State of बड्न तरफ जाएंगे तो बडी से अभी करेंगे सोटी उनिट के तरफ जाएंगे तो propage समार्य रहे चुलोजे क्लियर है तो करोई इसको सॉल 25 येफिचेतर 5 3.18 पाँच दूनी दस शे दूनी आच यही आए के 12 कि लोटर पर आ रही आ रहा है तो बार फिर शेच चाहर कर लोगे लतना हो गया हुआ अब आगे हमें क्या निकालना है मेरे वाई अगया में निकालना है टाइम तो टाइम क्या होएका डिस्टेंस अपॉन स्पीड इसके अंदर डिस्टेंस कितना है 800 मेटर ठीक है स्पीड कितनी है 45 किलोमेटर पर आर अब एक बात आपने ध्यान से दी ध्यान से देखिए देखो मेरी बात ध्यान से सुनो distance, speed और time तीन यूनिट है distance kilometer में होएगा distance kilometer में होएगा और speed और time अगर hours में होएगा घंटों में होएगा यह kilometer में है यह घंटों में तो यह kilometer per hour में होएगी यानि कि तीनों चीजों में kilometer और hour यूज होएगे या तो या तीनों चीजों के अंदर meter और second use होएंगे ये meter में होएगा distance तो speed meter per second में होएगा time second में होएगा दो track unit है एक तो kilometer और hour से बनी है एक meter और second से बनी है हमें ये अलग-अलग use करने है अगर बीच में कुछ अलग-अलग दिया है तो हमें convert करना पड़ेगा तो यहाँ पर क्या है ये तो meter में given है 800 आप बोलोगे जी हाँ और हमें निकालना है second में आप बोलोगे जी हाँ तो इसको meter per second में convert करो ये तो kilometer per hour में फाल्तु में meter और second में deal करना है में तो इसको अलग से meter per second में convert करके लाने की जुरूद नहीं है इसको यहीं पर convert कर तो यही पर रगड दो इसको कहाँ पर मिलगा वही पर रगड दो यह 45 है यह 45 किलोमीटर पर आ रहे हैं मैं मीटर पर सेघिने में करना चाहरा हूं तो यह लोगत पांचवन अठारा निचे वाला 18 प्लट कर उपर चला जाएगा तो क्या सेठ यह Means न हूचविए है हूच है ये सारा मामला यह जो भी होगा ये व्होग्या मिटर पर सेकंड लोग देगा हम्हें सोच ना नहीं है 69 सोचना नहीं है अब शोल करेंगा भी कथ lobby कर दो हमानलब में सुखिंद Uh तो एक पांच मैंने यहां से उठाया, एक पांच मैंने यहां से उठाया, 25 उठाकर मैंने 25 के 100 और 9 जो है 9 दुनी 18, तो एक फ्रेक्शन में चीजों को 100 लुकरना सीखो, clear है, तो मज़में आ रही है बात, चलो जी, अगला एक्वेशन, आगे हमने क्या निकाल रहा है वाई, आगे हमने निकाल रहा है, तो स्पीड क्या होएगी, स्पीड is equal to distance upon, time, distance कितना है, और units का भी द voi falar रहाना है, distance है 360 km, time कितना है, टाइम है, गला, 25 अर्च, तो ये km में है, ये अर्च में है, अगरेवी, लेकिन हमें तो बता नहीं, meter per second में, तो kilometer पर hour में यह आई पड़ी है, इसको solve करने के जरू पर entrar है, इसको metr per second में कैसे बदलूँ, meter per second चोटी unit है, तो चोटी fractions से multiply, मैं इतनी detail में प्सक्राइब दो बता रहा हूँ, में च्यार मेंटर पर स्प्क्राइब है और यह किने बताना है time बताना है time is equal to distance upon speed distance कितना है मेरे बाई भाई लिटीनafter यूनिट्स का द्यान सदो है किलोमेटर में है और यह किसम्ophobia है यह ए मीटर पर सेकंड में, मुझे किया चीए है, मैंजी चीज के लिए कंसरण हूँ कि मुझे क्या चीए, बतल भी बंदे हैं, हमें क्या चीए है, हमें तो इसको किलोमेटर पर आर में कर दो कर देता हूं किलोमेटर पर आर में कैसे करूंगा किलोमेटर पर आर तो बड़ी unit है तो बड़ी fraction से multiply करूंगा अठार आपके 5 से पांच उपर चला जाएगा है ना ठीक अब कर दें फिर पाँच साथे 35, 18 साथे 126, तो बच गया 10, तो आंशरी इस 10 आर्श, क्लियर, दिमाग थोड़ा सा गरम हुआ आपका, थोड़ी थोड़ी अंडर्शेंडिंग बनी, जी जो की, अभी हम questions को इस तरीके से करेंगे, जैसे हमारे exam में आएंगे, basic basic questions से start कर रहे हैं, दिरे-दिरे level को बढ़ाएंगे, कार traveling at a speed of 40 km per hour, can complete a जरनी in 9 hours, 40 km पर ती घंटे की रफ़तार से 9 घंटे में जरनी को complete कर ले रही है, तो मेरे पास speed है, मेरे पास time है, speed into time is equal to distance, तो मुझे distance पता लग गया है, speed into time is equal to distance, कि 360 km है, अब इस distance को travel करने में कितना time लेगेगा, इस speed से, तो distance, बटे में speed is equal to time, distance तो मेरे पास है, इस distance को 60 km पर आर की speed से travel करने में कितना time लगेगा, 6 hours लगे, ले रहे हैं, answer is, option है, उमीद है, यह आप इस चीज़ के साथ familiar हो रहे होंगे, अगर आप इस चीज़ के साथ familiar नहीं हो रहे, तो इसको 7-8 बार लिख लो, और 7-8 बार भी नहीं, तो ज्यादा ही बार लिख लो, 15-20 बार लिख लो, इन चीज़ों को, अभी वीडियो को पोस करो, speed is equal to what, time is equal to what, ऐसे बार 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 बार, पर आद्धा या एक पूरा पेज भर दो, जो बंदा इसके साथ comfortable नहीं है, फिर आगे करने में आपको मजाएगा, अगर इनी बेसिक चीज़ों में उलजेर होगे, तो फिर question के उपर क्या ध्यान दोगे, यह बहुत ही basic है, एक तो इस formula की, तीनो forms को बार बार लिख दो, ताकि इसमें कोई दिक्कती नहीं आओ, इसमें दिक्कत होनी भी नहीं चीए, बढ़ हो रही है तो लिख दो कोई दिक्कती नहीं, और इस चीज़ों में बठा लो, कि मीटर पर से किलोमेटर पर आर में जाओंगा, तो अठारा बटे 5 से गुना करूंगा, यहां से यहां पर आँगा तो पांच बटे अठा रहें इसी बेसिक समझ के उपर हम आगे का इक्वेशन सोल करने हुआ एक कार कवर से डिस्टन्स ओफ पांच ओठाइस किलोमेटर इन असरटेन टाइम अट एस स्पीड ओफ 66 किलोमेटर परा कार इतने डिस्टन्स को इतनी स्पीड पर कवर करती है तो उसको कितना टाइम लगता होगा मैं यह देख लेता हूँ डिस्टन्स अपॉन स्पीड इस इक्वल टू टाइम और एक्जाम में मैं यह नहीं लिखता कि distance upon speed is equal to time और कोई भी नहीं लिखता नहीं आप लिखेंगे अभी बस समझाने के लिए लिख रहा हूं ठीक है इस बात को ध्यान रखेगा एक्जाम में तो हम डिरेक्ली ऐसे 528 बटे 66 हमें पताई है क्या आएगा हमें पताई है टाइम हाएगा distance upon speed तो 11.66, 11.47, 11.88, 6.88 यानि कि 8 hours यानि कि कार को कितना टाइम लगता है कार को 8 गंटे लगते हैं जी ठीक है how much distance would a truck cover एक truck जो हो कितना distance cover करेगा यह बोल रहे हैं कितना distance cover करेगा तो भाई कोई भी चीज कितना distance cover करेगी उसके लिए मुझे दो चीज़े चीज़े है speed or time उनका product करके बता दूँगा कि भाई इतना distance travel करेगा तो यह उसकी speed or time बताएगा आपको how much distance would a truck cover at an average speed which is 24 km per hour less जो की इतने km per hour कम है than that of the car car की speed से इतनी कम है car की speed तो इतनी है भाई इसमें से इसको गटा दो 66 minus 24 42 km per hour time in time which is 7 hours more than that taken by car और time जो है वो car ने जितना भी time लिया उससे 7 ज्यादा है 7 गंटे ज्यादा है आठ में 7 जड़ोगा यानि की 15 गंटे की बात कर रहा है 42 km per hour की speed से ट्रक चल रहा है 15 गंटे ले रहा है तो 15 into 42 630 km कवर कर देगा कितने कवर कर देगा 630 ठीक है क्लिर है होती असान क्वेश्टिन है यह बता हुआ the distance between place A and B is triple nine kilometer an express train leaves place A at 6 a.m. and runs at a speed of 55.5 km per hour ठीक है the train stops on the way for 1 hour 20 minute it reaches B at A and B के बीच में जो distance है वो 999 km का है एक train है जो A से 6 बजेने के लिए सुबह 6 a.m. पर निकली है ठीक है और इसकी speed जो है 55.5 km per hour है और यह बीच में कहीं न कहीं रुकी होगी एक उस देर के लिए एक गंटा 20 minute के लिए रुकी है ठीक तो यह पूछ रहे हैं कि यह कितने बजे पहुचेगी तो यह बीच में कहां पर रुकी यह मैंटर नहीं करता है एक उस देर के लिए रुकी थी कोई दिक्कत नहीं है अब यह माननों कि अगर यह ना रुकी होती तो कितनी देर में डिस्टन्स को ट्रेवल करती तो simple सी बात है सर्वो तो अगर हमें time निकालना है तो distance upon speed कितना distance कवर के अजार है 999 इतना distance कवर के अजार है कितनी speed पर कवर किलोमेटर पर आर तो पहले तो भी इसमा पॉइंट को अठता हूँ ठीक है 111 का पाड़ा आता है अपको येलो भाई देख रहे हूं मैं कितना intelligent हूँ 111 का पाड़ा भी आता है 111 5, 119, 5 दूनी 10, 9 दूनी 18 तो भाई 18 गंटे लगेंगे उसको time कितना लगेगा 18 गंटे ना रुके इतने distance को इतनी speed से cover करने में 18 गंटे लगते हैं लेकिन actual में उसे 18 गंटे लगेंगे क्या नहीं वो जितनी देर के लिए रुकी थी वो time भी तो add होगा रुकी क्यों थी फिर वो रुकी थी तो वो time भी add होगा तो उसको exactly 18 गंटे नहीं लगेंगे उसको 18 प्लस एक 19 गंटे 20 मिनट लगेंगे तो जितने बज़े भी हो चली थी उसके अंदर मैं टाइम जोड रहा हूँ देखो 6 बज़े चली थी अगर मैं 6 बज़े गेंदर 12 गंटे जोड दूं या फिर छोड़ो यार सारी टाइम को ही जोड देते हैं एक बात तो आपको clear होएगी ना कि 24 कब बजते हैं देखो सुबह सुबह जब हम जब रात के 12 बजते हैं उसके बाद क्या बजता है एक बजता है फिर दो फिर ती आप अगर सुबह सुबह 4 बज़े उठोगे तो आप क्या बोलते हैं हमें 4 बज़े उठा क्यों दिन स्टार्ट हुआ है दिन को स्टार्ट ह गंटे होते हैं तो जो पहला गंटा होता है वो रात को होता है अब सुबह के 4 बजे उठते हो तो दिन को स्टार्ट हुए 4 गंटे हुए होते हैं तो दिन के 12 बजे के बाद 13 बज़ते हैं 14 बज़ते हैं 15 बज़ते हैं ऐसे ही 200 वाज़ दे हैं, 24 का बज़ने हैं राथ के 12 बज़े हैं, 24 गंटे पूरे हो गए हैं तो ये 6 बजे चली थी तो कितने बजे पहुंचेगी 6 बजे के अंदर मैं 19 जोड रहा हूं 19 और से 25 25 बज़ के 20 मिनट पर 25 रात के 24 तो बरजते हैं रात के 12 बज़े 25 बज़ के 20 मिनट याने की 1 बज़ के 20 मिनट अगर आपको ये लग रहा है कि नहीं है ऐसे तो बात नहीं होनेगी तो कोई दिक्कत नहीं है भाई तो ये अठारा गंटे हैं अठारा गंटे को इसमें जोड़ोगे तो इसके अंदर बारा गंटे जोड़ोगे तो सुबह के 6 से रात के 6 बज़ जाएंगे 12 गंटे में रात के 6 बज़ गे 6 और गंटे पड़े हैं यापर रात के 6 बज़े से 6 गंटे और जोड़ दोगे, रात के 12 बजगे, अंजी सर रात के 12 बजगे, उसके बाद एक गंटा 20 मिनट ओर है, एक गंटा 20 मिनट, clear, answer is option A, यह बताओ, MTS का question है, कि गंटा 20 मिनट, को आध, को क्यों, एक गंटा 20 मिनट, मैं है चिक्छान वार सी, कोई शीप है, C के अंदर, वहां से एक gunfire की गई है an echo is heard from a clip after lapse of 9.66 मैं बताता हूँ हो क्या रहा है मालो यहाँ पर कोई समुद्री जहाज है मालो यह पानी पर चल रहा है यहाँ पर कोई पहाड की कलीफ है ऐसे कोई पहाड है तो यहाँ से इन्होंने गोली चलाई गोली चलाई तो क्या हुआ इसकी आवाज चारो डायरेक्शन में गई होगी आप बोलोगे जी हाँ सर गई होगी ठीक है तो इसकी आवाज ऐसे गई इसी कलीफ से टकराई और फिर वापिस आगई आवाज ऐसे वापिस आती है एको होती है गूंजती है आवाज तो गूंजती कैसे है जो से टकरा टकरा के वापस आती है तो यहां से गोली चलाई तो गोली चलने के जो आवाज है उसकी बात हो रही है यह नहीं है कि गोली जाके टकरा के वापस आगी है ऐसे गोली टकरा के वापस नहीं आती आवाज आती है आवाज गई और आवाज टक्रा के वापस आर ठीक है तो यह बोल रहे है एन एको एको यानि की उसकी गूँज जो आवाज है वो 9.6 सेकंड के बाद सुनाई दी यानि कि जब उन्होंने गोली चलाई तो उसके 9.6 सेकंड कितनी बार travel कर लिया वो लोग यही distance पूछ रहे है the distance of cliff from the ship आवाज ने यह distance दो बार travel किया है तो दो बार travel करने में इसने इतना time ले लिया एक बार travel करने में इसको मैं 2 से divide कर रहा हूँ एक बार travel करने में यह 4.8 second लेगी तो जो आवाज है वो इतना time लेगी इस distance को cover करने में और आवाज की speed कितनी है sound की speed यह इन्होंने बता ही होगी आपर the velocity of sound is 1100 feet per second तो speed into time अब सर यह तो second में है यह feet में है देखो यह second में है time है second में वो है feet per second में feet per second तो कोई नही distance feet में आ जाएगा feet में ही वो पूछेंगे आपसे simple सी बात है ठीक है तो distance is equal to speed into time multiply कर दे इनको एक एक के बाद point है तो एक 0 गया तो एक 0 8 5 2 8 0 इस दी answer 5 2 8 0 इस दी answer clear है जी समझ में आगी बात बहुत ही easy है question a truck driver has to cover a total distance of 260 km in 4 hours 260 km का distance उसने च्यार गंटे में cover करना है he drives at a speed of 56 km hour for the first 75 minutes तो कोई दिक्कत नहीं है हमने इस चीज़ का द्यान रखना है कि total 260 km का distance 4 गंटे में travel हो पस और यह सारे question मेरे बताने से पहले कर रहे होगे उमीद है because बहुत आसान आसान questions है तो देखो जी सिरफ इन दो चीज़ों का द्यान रखना है 260 km 4 गंटे में travel हो बाकी कितनी speed पर travel कर रहा है नहीं कर रहा है हमें सिरफ इन दो चीज़ों का द्यान he drives at a speed of 56 km per hour for the first 75 minutes तो इस 75 minutes को मैं घंटे में बदल रहा हूँ घंटे में कैसे बदलूँगा 60 से डिवाइड कर रहा हूँ तो 75 by 60 यानि कि 5 by 4 hours पहले 5 बटे 4 गंटे के अंदर उसने कितना distance travel किया होएगा distance is equal to speed into time तो speed थी उसकी ये और time था उसका ये उसने 70 km distance travel किया मैं सिरफ दो चीज़ों का द्यान रखना हूँ इन दो चीज़ों का जो examiner ने मुझे रखने के लिए बोला है कि इतने किलोमेटर इतने घंटे में चलाना है मैं बस उन्हीं के उपर focus कर रहा हूँ रहाँ पर कितनी speed थी नहीं उसको just use करके फैं करें हमें सिरफ इन दो चीज़ों का ये और वो ये बोल रहा है in the next 90 km अगले 90 km वो चला है 60 की speed से तो मुझे time निकालना है तो time is equal to distance upon speed मुझे time देखना है कि कितना time लगा तो time is equal to distance upon speed तो यहाँ पर उसे लग गए विया 1.5 गंटे 3 by 2 hours तो अब मुझे देखना कि बाकि कितने km चलना है तो 90 और 70 160 km चल चुका है 260 चलना है तो बाकि के 100 km वो चलना चाहेगा अब मुझे पता है कि वो कितने time में चलना चाहेगा क्योंकि total time 4 गंटे होने चाहे है तो मैं 4 में से इन दोनों को घटाऊंगा या 3 बटे 2 को मैं इसे मान सकता हूँ 6 बटे 4 अगर आप बुरा ना मानना तो मैंने उपर निचे दोनों जग़र डबल कर दिया क्योंकि यहाँ पर 4 था 6 बटे 4 6 और 5 11 बटे 4 यहाँ तक 11 बटे 4 गंटे लगे हैं total गंटे लगने चाहे हैं 4 तो 4 में से 11 बटे 4 को घटा रहे हैं यहाँ का time आ जाएगा तो यहाँ गया 4 चोके 16 माइनस एक 5 बटे 4 आर्ष तो यहाँ पर 5 बटे 4 आर्ष लगने चाहे हैं इतने distance को इतने time में करना है तो बताओ कितनी speed पर करेगा यही वो पूछ रहे तो भी बता देते हैं distance upon time is equal to speed distance upon time is equal to 80 km per hour ठीक है सर क्या ऐसे ऐसे आसान आसान की question आते हैं आते हैं भाई आते हैं लेकिन हम सिरफ आसान नहीं करेंगे हम हर लेवल के करेंगे हम हर लेवल के करेंगे आसान भी करेंगे मुश्किल भी करेंगे सब कुछ करेंगे यह बताओ ए मैन वाक्स at a speed of 8 km per hour after every km he takes a rest for 4 minutes how much time will he take to cover a distance of 6 km उच्छे किलोमेटर डिस्टेंस कवर करने में कितना time ले लेगा अगर वो हर एक 1 km के बाद 4 minutes का rest लेता है तो अगर आप ध्यान से सोचो तो यहाँ पर वो दो काम कर रहा है दो काम क्या एक तो वो चल रहा है और एक वो रुक रहा है एक तो वो चलने में time को खर्च कर रहा है कुछ time तक वो चल रहा है फिर कुछ time वो रुक भी रहा है इन दोनो time को मैं अलग अलग निकालना चाहूँ तो वो हर एक किलोमेटर के बाद 4 minutes रुक रहा है एक तो अपने पास यह option है कि मैं यह देखू एक किलोमेटर कितनी देर में cover किया फिर 4 minutes रुक रुक रुआ दूँ एक किलोमेटर कितनी देर में cover किया फिर 4 minutes रुक रुक रुआ दूँ लेकिन वो wise option नहीं है हम क्या देखेंगे कि अगर वो बिना रुके चले तो कितनी देर लगेगी बिना रुके चले तो कितनी देर लगेगी यूँकि वो चल रहा है फिर वो रुक रहा है उसके रुकने के टाइम को मैं अलग से calculate कर लूँगा कि वो कितनी बार रुका overall दो तरे का टाइम है कि वो कितनी देर तक चलता रहा और कितनी देर तक वो रुका रहा अपनी जर्नी के दोरान अपनी जर्नी जो वो total 6 km की है 6 km की जर्नी अगर वो ना रुके बिना रुके अगर वो cover करेगा तो मैं time जानना चाह रहा हूँ time is equal to distance upon speed अगर किसी को 6 km का distance 8 km per hour की speed से cover करना है तो उसको 3 बटे 4 hours लग जाएंगे 3 by 4 hours इसको मैं minutes में convert करना चाह रहा हूँ 3 by 4 into 60 उसको 45 minutes लग जाएंगे अगर वो बिना रुके चले तो अब मैं सिरफ ये जानना चाह रहा हूँ कि वो बिना रुके चले तो उसने 45 minutes तो distance को cover करने में ही ले लिया होंगे और वो बीच में रुका भी है तो मैं सिरफ interested हूँ कि रुका कितनी बार तो वो पहली बार कब रुका होगा अब यहाँ पर most probably जो गलती करेंगे बच्चे वो ये करेंगे जो चाहर एक किलोमेटर के बाद वो 4 मिनाट रुक रहा है टोटल 6 किलोमेटर distance चला है तो 6 बार रुकेगा नहीं यही गलत है क्यों पहली बार वो एक किलोमेटर distance के बाद रुकेगा फिर वो एक किलोमेटर और distance कवर करके रुकेगा यानि कि overall दो किलोमेटर distance के बाद फिर तीसरी बार रुकेगा एक, दो, तीन, फिर चोत्ती बार फिर पांचमी बार अब यहाँ पर बच्चे गलती क्या करते हैं बच्चे यह गलती करते हैं जो गलती करते हैं वो बोलते हैं वो यहाँ पर भी रुकेगा भाई यहाँ पर जर्णी कंप्लीट हो चुकी है डिस्टेंस कंप्लीट हो चुका है कि आप ये बोलोगे कि तू 4 मिनट रुक यहाँ पर फिर मैं मापूंगा तरह टाइम नहीं डिस्टन्स तो कंप्लेट हो चुका है अब यहाँ पर वो रुके ना रुके क्या ही फरक पड़ता है तो सिरफ यह देखो वो कितनी बार रुका जर्णी के बीच में एक, दो, तीन, च्यार, पांच तो कभी भी लास्ट में अगर बंदा रुकता है उसको हम काउंट नहीं करते क्योंकि उससे पहले अपनी जर्णी तो कवर हो चुगे ना उस टाइम में अब वो चाहे लेटा रहे वहाँपर दिन राथ हमें क्या है तो वो टोटल पांच बार रुकेगा ले रहे जी आगे से ऐसे क्वेशन में हम ध्यान रखेंगे कि लास्ट बार वाला काउंट नहीं करना छे डिवाइड डिड़ बाई वन किया था छे बार रुकने का आपको लग रहा था लेकिन लास्ट वाला काउंट नहीं करना सिर्फ पांच बार रुकेगा एक बार रुकने में वो च्यार मिनट खराब करता है तो पांच बार रुकने में वो बीस मिनट खराब करेगा तो पैतालीस मिनट यहाँ पर लगी चलने में 20 मिनट उसने लगाई रुकने में तो 45 और 20 65 मिनट में उसने जरह नहीं कवर की ठीक है आया हुआ क्वेस्चन है यह यह इसली टीर टू यह भी टीर टू का क्वेस्चन है बताओ B starts 4 मिनट आफ्टर A from the same point for a place at a distance of 7 miles एक place है 7 माईल के distance पर है यहां से A चलता है और B चलता है B जो है वो 4 मिनट बात चलना स्टार्ट करता है A on reaching the destination यह 7 माईल दूर है यह distance ठीक है टोटल 7 माईल A on reaching the destination turns back and walks a mile where he meets B हुआ क्या था B जो है वो भाई थोड़ा सा लेट चला था A जो है वो पहले चल दिया था A यहां से चलता रहा चलता रहा और जब यहां पर पहुँच गया A वापिस मुड़ गया और यहां से अपना यह जो भाई है B यह B भी जा रहा था यहां पर B को मिला कितनी दूर मिला यह B को यह 1 माईल दूर मिला 1 माईल दूर A ने जो है यहां से वहां तक पहुँचने में भी 7 माईल डिस्टेंस ट्रेवल किया और फिर वापिस A एक माईल दिस्टेंस ट्रेवल किया A ने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है 7 प्लस एक 8 माईल दिस्टेंस ट्रेवल किया है अब आगे पड़ते If A's speed is A mile in 8 minutes इसका मतलब क्या है कि जो A की speed हुआ पता है speed को हमेशा वह आपको ऐसे नहीं बताएगा कि km per hour में है m per second में speed का मतलब क्या है speed को मैं ऐसे ही बता सकता हूँ A की speed ऐसी है कि वह 5 minutes के अंदर 30 km कवर कर लेता है तो speed का मतलब ही यह है कि इतने time के अंदर इतने kilometer चला जाता है, उसको मैं कैसे भी बता दू, मैं ऐसे बता दू, एक मिनट में कितनी दूर जाएगा, या मैं ऐसे बता दू कि 10 मिनट में कितनी दूर जाएगा, speed तो speed है, just मुझे बताना है कि इतने time में इतनी दूर जा रहा है, कितने time में जलता है, A ने, A ने total 8 mile कवर किये हैं, तो 1 mile को तो वो वह वाइज आप 8 minute ले ले लेता है कवर करने में, 8 mile को कवर करने में कितने मिनिट ले लेगा 54 मिनट ले लेगा एक माइल के लिए अगर 8 मिनट ले रा है तो 8×8 पर 64 मिनट ले लेगा और 20 हो है तो A को Total 64 मिनट होगे छलते हुए उसने 8 माइल डिस्टेंस कवर किया है 8 माइल को वह 64 मिनट में कर सकता है तो इसका 64 minute हो गए लेकिन 20 हो है उसको 64-4 B को भी 60 minute हो हैं चलते हुए B को भी 60 minutes हो हैं चलते हुए और B ने कितना distance travel कर लिया यह पूरा distance अगर 7 mile का है तो यह 1 mile कम किया है B ने पूरे distance से तो B ने 6 mile travel किया है so 60 minute के अंदर B ने 6 mile distance travel किया है और वो क्या पूछ रहे है जो पूछ रहे है उसके हिसाब से बताएंगे B's speed is B की speed जो हो क्या है वो A mile in this many minutes एक mile कितनी देर में cover कर रहा है तो 6 mile 60 minute में cover कर रहा है तो एक mile 10 minute में cover करेगा इलकुल common sense 6 mile में 60 minute ले रहा है एक mile में 10 minute लेगा इसकी speed है a mile in 10 minutes that is options इस question के अंदर कई बार student confused हो जाते हैं क्यों confused हो जाते हैं उनको आदत है कि इतने mile per minute लेगने यहाँ पर mile time की sense में उसने speed बता दी तो tension नहीं ले नहीं अगर confusion हो रहा है तो एक और question करूँ फिर करोगे यह tier 2 में IOIC gel में यह भी tier 2 में IOIC gel में यह करो इसके ओपर practice करके देखो मैं पानी पी रहा हूँ आराम से पीऊंगा तब तक आपने निकाला है हां जी अमीदेगे निकाल लिया होगा B starts 4.5 minutes after A from the same point for a place at a distance of 3.5 mile 3.5 mile distance पर एक place है ठीक है A ने क्या किया भाई A ने start किया उसके सब्सक्राइब 4 minutes बाद B ने start किया A on reaching the destination turns back destination पर पहुँचने के बाद A ने जो है वो वापिस से turn किया है और B भी यहां से जा रहा था और यह दोनों मिले यह कहां पर मिले turns back and walk a mile where he meets be और वो एक mile ही उसने चला था ठीक है तो उस तरफ जाते हुए A ने 3.5 mile distance ट्रेवल किया और वापिस आते हुए एक mile travel किया अब यहां पर कई बंदों को यह लगएगा कि ऐसे side में जाने पर भी तो उसने travel किया था यह सिरफ समझाने के लिए है अगर आपको ऐसा लग रहा है side में जाने के लिए यहां से यहां तक किया और एक mile और किया तो टोटल ए ने कितना किया टोटल ए ने 4.5 mile distance कवर किया है यहां पर मैं बहुत ज्यादा लिख रहा हूं आपको समझाते हुए तो 4.5 mile उसने कवर किया है और A की speed क्या है A mile in 6 minute एक mile 6 minute में कवर करता है इतने mile कवर करने में उसको कितना time लग गया हुएगा एक mile 6 minute में तो इंटू 6 कर दो कितने mile करने के लिए 24, 6 इंटू 0.53 तो 24 और 27, उसको 27 minute लग गया हुए अगर A को चलते हुए 27 minute हो गए तो B तो मेरे भाई उससे 3.4 minute बाद में चला था यानि कि B को चलते हुए 3.27 माइनस 4 कितनी देर हो गई 22.5 minutes हो गई ठीक है और उसने कितने mile distance travel किया है total distance 3.5 है उससे एक mile कम किया है यानि कि 2.5 mile उसने कवर किया है तो 2.5 mile distance B ने इतनी देर में कवर किया और वो क्या पूछ रहे है वो पूछ रहे है कि B's speed is इतने mile in 1 mile in how many minutes एक mile कितने minute में हो गवर कर रहा है फीका जी अभी काड़ देते हैं देको point से point गया 25 है कम 25 25 ने में 225 एक mile कवर करने में उसको 9 minute लग रही है यही उसकी speed है यही पूछा है आगे बढ़ जाओ यह देखता हूं जी आप करोगे की नहीं question आसान है मतलब कि concept वही उस होएंगे थोड़ा सा आपको सोचना पड़ सकता है वैभव एन विगनेश इच प्रेवल दिस्टंस ओफ 78 किलोमेटर सच देट दा स्पीड वैभव इस फास्टर देन देट ओफ विगनेश तो वैभव की स्पीड है यह मैं X माल लेता हूं क्योंकि वैभव भी वी से स्टार्ट हो रहा है विगनेश भी वी से तो वैभव की स्पीड जो हो विगनेश से ज्यादा है वैभव फास्टर है यह निकि X is greater than Y उन दोनों की स्पीड का सम 91 है X plus Y is equal to 91 and the total time taken by both इस 3 hours and 30 minutes दोनों ने 78 किलोमेटर ट्रेवल किया था ठीक है और उनकी स्पीड का सम 91 किलोमेटर परार है और दोनों ने जो भी टाइम लिया है इस डिसेंस को कवर करने में उस टाइम का सम है 3 hours 30 find the speed of web वैभव की स्पीड बताओ तो सबसे पहला option तो आपके पास यह है कि आप option यूज़ कर लो वैभव की स्पीड माल लो आप वैभव की स्पीड पुछे ना वैभव की स्पीड या ने कि यहाँ पर x है अगर आपको x की value मिल गई तो आपको y की भी मिल जाएगी अगर आपको x और y दोनों की value मिल गई दोनों की speed मिल गई तो आप देख लोगे 78 km ट्रैवल करने में कौन कितना टाइम ले रहा है और उसका सम साड़े 3 आ रहा है की नहीं आ रहा है कौनसे option को पहले use करू sir option में यहाँ पर क्यो बल रहा हूं इस question के अंदर option use करना इस question के अंदर wise नहीं होगा क्या आप ता चोथे पर दे रखा हूँ answer लेकिन इसमें यह question चिला चिला कर बोल रहा है इस question का एक option की मुझे use करो मुझे use करो इस question के अंदर जो values है उनको देखो ज़रा एक बार यह क्या है 78 यह क्या है 91 इन दोनों में कुछ relation है अगर यहाँ पर भी आपको relation नहीं पता चला न क्या बता हूँ 91 तेरा सत्ती क्याण में 13 चिक्याट है 13 के multiple है तो कौन से option को पहले use करूँगा यह option आखिर में है लेकिन चिला चिला के बोल रहा है पहले मुझे use करके देखो तो मैं इसको use करके देखता हूँ अगर SQL में 52 माननी 91 का मतलब होता है 13 सात बार आया और 52 का मतलब होता है 13 च्यार बार आया च्यार बार यहाँ आ चुका 7 बार यहाँ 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 पर 3 बार आया होगा यहाँ कि 39 होईगी 91 माइस 52 भी कर सकते थे आपको एक परस्पेक्टिव दे रहा हूँ ठीक है 78 किलोमेटर 52 किलोमेटर की स्पीड से 78 किलोमेटर जाने में कितना टाइम लगता है distance by speed टाइम आ जाएगा और 39 की स्पीड से 78 किलोमेटर जाने में कितना टाइम लगता है अभी देख लेते हैं ये दोनों को मिलकर शाड़े तीन गंटे लगने चाहिए 49 दूनी 78 और 26 दूनी 52 27 ती अठातर ये तो डेड़ गंटे हैं ये दो गंटे हैं दो और डेड़ साड़े तीन गंटे और साड़े तीन गंटे इनोंने बोला है तो बिलकुल सही बात है यही उप्षिन से डिस्पाई कर रहा है समझ मैं आगई बात एक तो ये तरीका है भाई ठीक है दूसरा तरीका क्या है हम नॉर्मल तरीक कैसे करेंगे बिना उप्षिन को यूज किये करेंगे ये लो अभी कर देते हैं कोई दिक्त नहीं एक्जामिनर ने ये बोला है कि 78 किलोमेटर अगर हम X की स्पीड से गए और 78 किलोमेटर अगर हम Y की स्पीड से गए तो हमें लगे 3.5 गंटे तो यहाँ पर ये क्या है ये टाइम है अगर किसी को समझ में ना आया इसका टाइम और इसका टाइम दोनों का टाइम मिलकर सठें तीन गंटे है अगर मैं घंटो में बदलूं तो 7 by 2 आँज है सर, गंटों में क्या है क्यों बदलिया क्यों क्यूंकि डिस्जान्स किलोमेटर में है स्पीड किलोमेटर पर आइप में ममाननी है गएगा दोनों में से 78 को common लिया और उदर नीचे बेज दिया उपर वाली चीज उदर नीचे जाएगी ठीक ठीक है तो उपर क्या होगा x plus y बटे में xy is equal to 7 बटे में 2 into 78 इसको solve करते हैं जी x plus y की value पता है आपको जी हाँ पता है x plus y is equal to 99 यहाँ पर 99 कर देते हैं साथ से यह जाएगा 13 पर इस 13 को भी निचे भेज दे रहा हूँ मैं into 13 तो 1 by this is equal to 1 by this तो मुझे दो ऐसे नमबर निकाल ले हैं जिनका यह product है ठीक है x और y का product यह है और x और y का sum यह है आपके पास दो option है यहाँ पर या तो इसकी quadratic equation बना दो सर quadratic equation कैसे बनेगी quadratic equation भाई होती आसानी से बन सकती है x is equal to this बटे में y और x की value वहाँ पर रख दो लेकिन वो बहुती गंदा option है ऐस equation को कभी भी ऐसे निकरना quadratic बना गए दो चीजों का sum पता है दो चीजों का product पता है यह हम कई बार कर चुके हैं sum और difference में से किसी भी चीज को निकालेंगे अगर मालो difference होता तो भी ऐसे होता तो sum यह difference में से वो चीज निकाल लिए है तो एक बार निकालेंगे product से दो बार निकालेंगे तो कोई ऐसी चीज बताओ जो यहाँ पर और यहाँ पर common है यहाँ से आप दो बार निकाल सकते हो वहाँ से एक बार 13, तो यहाँ से मैंने 13 को निकाल दिया अब मुझे क्या करना है, 6 दुनी 12, 12 को ऐसे दो नंबर में तोड़ना है, जिनका सम हो 7, तो आप भूलो कि यह तो बहुत ही easy है, 4, 3, 12, लेकिन यह वैसे तोड़ना मुस्किल हो जाता है, अब दोनों को 13, 13 दे दो, 13, 13, जुरूर, यहां पर भी 13 दे दिया, यहां पर भी 13 द दे दिया, ठीक, तो 13 चुक है 12, X की वैल्यू है, Sir X की वैल्यू क्यों है, because X is greater than Y, 13 थी 49 Y की वैल्यू है, यह वैभाव की वैल्यू है, यह विगनेस की वैल्यू है, उसने वैभाव की पूच्छी है, that is option D, clear है, is it okay or not, आगे बढ़ू, Sir quadratic वाला एक और करा दो, इसने वोल करवा दूँगा, थोड़ी दिर में, बेट करो, यह करो, A takes 2 hours more than B, to cover a distance of 40 km, if A doubles its speed, तो A को 2 घंटे ज्यादा लगते हैं, इस question को more भी कई वैसे कर सकते हैं, मैं 20 km को half कर सकता हूँ, है न, 40 पर ना तूँगा, लेकिन ऐसे questions को मैंने आग्गे किया है, अभी मैं आपको यहाँ पर सिरफ linear equation समझाना चाहरा हूँ, time speed and distance की, उस वैसे क करके दिखाऊंगा, बिल्कुल basic तरीके से, if A takes ना ही option यूज़ करूँगा, बिल्कुल basic तरीके से, बिल्कुल basic तरीके से, because सिखाना वो चाहरा हूँ, A takes 2 hours more than B, तो मैंने ये मान लिया कि जो A की speed है, वो A km पर आ रहा है, और जो B की speed है, वो B km पर आ रहा है, clear अचे, तो A को 2 घंटे ज्यादा लगते हैं, 40 km चलने में, तो 40 km चलने में, A को कितना time लगेगा, 40 बटे A, distance upon speed, A की speed में मान चुका हूँ, एक किलमेटर पर हार, तो 40 बटे A, और B को कितना time लगेगा, 40 बटे B, distance upon speed, B की speed भी मान चुका हूँ, और A को 2 घंटे ज्यादा लग रहा है, यहां नहीं कि यहां पर जो time है वो 2 गंटे जादा है इसे इकल टू दो यह भी time है यह भी time है यह वाला time इससे 2 गंटे जादा है मैं सिर्फ examiner को follow कर रहा हूँ if a doubles his speed अगर a अपनी speed को double कर ले याने कि पहले a की speed कितनी थी a अब कितनी हो जाएगी 2a he takes one and half hour more than b to cover 80 km तो 80 km को a कितनी speed से cover कर रहा है 2a से 2a से लेकिन b ने अपनी speed डबल नहीं की अगर a अपनी speed double कर ले तो वो b से 1.5 गंटा जाता ले रहा है यह यहाँ पर कितना time ले रहा है यह की speed 2a हो चुकी है तो 80 km को 2a की speed से distance upon speed time आ गया यह का distance upon speed b का time आ गया a का time फिर भी 1.5 गंटे जाता है लिक रखा है ठीक है तो यह linear equation बन गई ही तो यहाँ पर कई बच्चे क्या करेंगे a और b को ऐसे उपर पहुँचा देंगे वैसे वैसी घड़पड नहीं करनी इनको नीचे ही रखो इनसे draw मत इनको नीचे रखो अगर आपको a काटना है तो a को काट दो b काटना है तो b टाइम लेगा तो मुझे b की स्पीड ची है तो यहाँ पर मैं a को खतम करना चाहूँगा a को कैसे खतम करूँ उपर भी 40 बटे a निचे भी 40 बटे a तो उपर वाले में से निचे वाले को घटा दूँगा साइन बदल जाते हैं आपको पता है इसमें से यह घटेगा 40 बटे a माइनस 40 बटे अब आपके दिमाग में आगा सर अगर यह सेम नहीं होता तो कोई नहीं में बाद में b को खतम करके दिखाऊँगा तो 80 बाइबी माइनस 40 बाइबी तो यह बत जाएगा 40 बाइबी क्लियर है सोल कर लिया मैंने 80 बाइबी माइनस 40 बाइबी डिनोमिनेटर सेम है 80 माइनस 40 40 उसमें से इसको खटा रहे है ना 2 माइनस 3 बाइटू यह हो जाएगा हाफ बी उदर उपर जाएगा बी इस इकल टू 80 और यह बी क्या है बी तो मैंने बी की स्पीड माननी थी किलोमेटर प यह बोल रहे हैं 120 किलोमेटर डिस्टेंस अगर भी ट्रैवल करेगा तो कितना टाइम लगेगा तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड 40 दुनिया सी 40 ती 120 तीन बटे टू आर्श यहने की डेट गंटे ठीक है भाई क्लियर है अब मैं बी को काटके दिखाऊं बहुती सिंपल सी ब करना है तो क्या करें तो कोई दिक्कत नहीं है यहां पर क्या प्रोब्लम है बी बी यह तो सेम ही रहेगा हां जी सर यह उपर जो 40 है यह जो 80 है इसको सेम कर लो तो उपर वाली एक्वेशन को 2 से गुना कर दो सब को तो क्या होगा यह सी बटे B हो गया अब इस में से इसको घटा दो B गायब हो जाएगा अच्छा सर यहां पर तो डबल करने से काम चल गया अगर यहां पर 40 है यहां पर 30 है तो कोई दिक्कत नहीं है 40 को आप 3 से गुना करोगे 120 30 को 4 से गुना करोगे यहां पर 4 से गुना कर answer is option D and then a quadratic equation a train runs first 75 km at a certain uniform speed and next 90 km attain average speed of 10 km per hour more than the normal speed यह बोल रहा है एक train जो है वो 75 km जा रही थी दाइग्राम बना के बता देता हूँ एक train जो है और एक और बात आपको 100 tc बात बता हूँ यहाँ पर चलो आग्गे बता देंगे आग्गे काम आईगी train जो है 75 km जा रही थी किसी नॉर्मल स्पीड के उपर ठीक है और फिर उसके बाद जो अगले 90 km है यह इसने ट्रेवल किये पहले जो भी स्पीड थी तो पहले वाली स्पीड मैंने मालो S माल ली तो आग्गे उसने S प्लस 10 की स्पीड से कवर किये तो वो बात मैं बताई देता हूँ देखो उपर मैंने लिखा है distance नीचे मैंने लिखी है speed तो कई बार बत्चो distance को नीचे लिखने लग जाते है नीचे और उपर लिखने से इसे होगा कुछ नहीं लेकिन एक आसानी हो जाती है distance को उपर लिखने में क्योंकि time distance upon speed आता है तो मैं distance को अमेशा उपर लिखता हूँ इस equation में speed or time को नीचे लिखता हूँ क्योंकि distance upon speed या distance upon time ही करना पड़ता है तो थोड़ा से easy रहता है तो distance को उपर लिखा करूँ तो पहले s की speed से चल ला था बाद में s plus 10 की speed से चल ला था if it takes 3 hours to complete the journey total उसको 3 गंटे लगे जरने को complete करने में then how much time will the train take तो cover 300 km with normal speed जो normal speed है उससे 300 km कवर करने में कितना time लेगी पहला option तो है कि आप options यूज़ कर लो इस 300 km ट्रेवल करने में मालो चाय गंटे लेती है तो 300 बटे चाय है normal speed से तो normal speed कितनी आ गई 50 km पर आर ठीक है पहला option यूज़ कर रहा हूँ इस पूरी जरुने का time जो हो 3 गंटे बैटना चाहिए तो 75 बटे 50 कितना बैट गया यूज़ गंटे ठीक है 90 50 में अब 10 उड़ेंगे 90 by 60 कितना बैट गया यूज़ गंटे कितना बैट गया यूज़ गंटे तो यही आंसर है लेकिन कभी-कभी वो आपको मौकाई नहीं देगा option यूज़ करने का ऐसे बोल देगा कि जो उसको time लग रहा है normal speed से cover करने में उसका sum of digit बताओ फिर क्या करोगे फिर तो option यूज़ नहीं कर सकते हैं तो दूसरा त्रिक का भी आना चीए यह देखो तो भाई 75 km S की speed से travel किया तो time लगेगा distance upon speed इतना time लगेगा और 90 km S plus 10 की speed से travel किया तो इतना time लगेगा distance upon speed इतना time total time 3 गंटे है तो यह solve करनी आनी चीए बहुत ही easy है बहुत करें quadratic बनेगी फिर एक step में करते हैं steps 2-3 जरूर लिखने पढ़ेंगे यह चीज clear है और मेरे को यह नहीं लिखनी पढ़ेगी exam में आपको भी नहीं लिखने पढ़ेगी हम directly इस form में लिख सकते हैं हागे से यह तो समझाने के लिए थी ठीक है इसको करते हैं तो 3 से अगर मा काट वहूं तो यह 30 से आएगा 3 से अगर काट वह 25 पर जाएगा ठीक आचे तो इनको cross multiply कर देते हैं cross multiply इधर ऐसे करेंगे तो यह हो जाएगा 25S plus 200 इधर इसको multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 30S is equal to S into S plus 10 उधर चला जाएगा स्क्वाइर प्लस 10S एक एलसी हम ले लिया एस इंट एस प्लस 10 यह उदर चला जाए कुछ कट रहा है फिलहाल तो कुछ नहीं कट रहा है तो ठीक है सारी चीज़ों का हम उदर भेज रहे होंगे भी स्क्वाइर इधर 10S है इधर कितना स है 25S है इधर 30S है तो 25 और 35 55 उदर जागर नेगेटिव का होएगा तो माइनस 45S माइनस डाइसो जब आप क्वाडरेटिक एक्वेशन करोगे ना मेरे भाई तो आपको यह पता चलेगा कि इस एक्वेशन के दो सोल्यूशन है जिनका प्रोड़क्ट तो है माइनस डाइसो और उनका सम है साइन चेंज होता है सम के लिए पलस 45 तो डाइसो को ऐसे दो हिस्स यानि कि बड़े वाली positive है चोटे वाली negative है equations में detail में हम समझते है तो आपके पास दो त्रीके हैं एक तो मुझे directly दिखता है कि 50 और 5 है 50 और 5 का फरक 45 है कभी कभी आपको directly नहीं दिखेगा तो tension नहीं लेनी आपने करना क्या है आपने sum या difference दो चीज़े होती है उससे एक बार एक चीज़ चीन नहीं है इससे अगर आप दो बार वो चीन पाओ तो मैंने 5 चीन लिया 5 नहीं 45 यहाँ से 5 दो बार चीन हूँगा 25 ताई 200 तो अब मुझे 10 को ऐसे तोड़ना है दो values में जिनका product तो minus 10 हो याने कि product तो 10 हो और एक positive हो एक negative हो 9 आ जाए तो 10 एक कम 10 10 एक कम 10 10 और एक 9 product negative है क्योंकि मैंने एक negative ले लिया positive है क्योंकि बड़ी वाली positive ले लिया अपने 5 चीना था आप 5 दे दो 5 इंटो 10 पचास 5 इंटो एक 5 S की value minus में तो हो नहीं सकती speed की value minus में नहीं होती है अब यह मत बोलना कि मतलब कि ऐसे जा रहा है तो वो minus में नहीं है वो direction बदल ली बस ठीक है तो S की value क्या आगई S की value जी 50 आगई तो अगर 50 km पर आर उसकी speed की value है तो 300 km चलने में 6 गंटे लग जाएंगे that is option clear है समझ मैं अगर अगर थोड़ा भी complicated लगा है तो इस question को दुबारा करके देखेंगे आप वीडियो को pause करके ठीक है इस question को करने कोशिश करो a person started his journey in the morning at 11 a.m. he covered 3 8th of the journey 11 बज़े क्या हुआ था उसने journey का 3 8th हिसा कर लिया था यहने कि उसने पहले कभी start की थी पता नहीं उसने कितने बज़े start की थी लेकिन जब 11 बज़े तो उसने 3 8th हिसा कवर कर लिया था and on the same day at 4 30 p.m. he covered 5 6th of the journey और उसी दिन साड़े 4 बज़े उसने उस journey का 5 6th हिसा कवर कर लिया he started his journey at उसने journey कितने बज़े start की थी तो मैं दो तरीके से आपको बताऊंगा थी तो भाई उसने सुबह जरनी start की पता नहीं कितने बज़े की लेकिन 11 बज़े तक उसने जरनी का कितना हिसा कवर कर लिया था उसने जरनी का 3 8th हिसा कवर कर लिया था ठीक है उसने कुछ टाइम तक start की होईगी कुछ टाइम तक उसने 3 8 थिसा कर लिया भी ना मुझे पता नहीं कितने टाइम पहले start की थी लेकिन उस दिन साड़े 4 बज़े हैं हमने देखा तो उसने पूरी जरनी का 5 6 30 सा travel कर लिया था ठीक है अब आप से ये भी पूच सकता है कि ये जरनी खतम कब होगी आप से ये भी पूच सकता है कि जरनी start कब हुई थी हम कुछ भी बता सकते हैं दोन्नों बता सकते हैं दोन्नों बताएंगे देखो पिकोज हमें ये पता लग गया है कि इन दो situation के बीच के बीच में इन दो situation के बीच में टाइम में कितना gap है ग्यारा और साड़े चार बजे के बीच में साड़े पांस गंटे का gap है 5.5 आर्श यानि कि साड़े पांस गंटे में उसने जरनी का कितना इससा ट्रेवल कर लिया है यहाँ पर उसने पूरी जरनी का 5,6 तिससा ट्रेवल किया था और भाई, शाम के 5-4 बजह तक, वो 80 km आ गया था, तोटल अभ तक, टोटल जरुनी का ही, 5-6 तो उसने कपर किया है, टोटल जरुनी का ही, 3-8 तो उसने किया है, 11 बजह तक, वो Total 20 km चल चुका था, 3-4 बजह तक, वो Total 8-6 km चल चुका था, इन शड़े पांच गंटों में इतना हिस्सा उसने ट्रेवल कर लिए, ठीक, clear, चलिए इसे, तो 5 by 6, minus 3 by 8, 24, 6, 24, 24, 25, 28, 24, 23, 29, 11, 24, उसने जर्नी का 11 by 24 हिस्सा शड़े पांच गंटे में ट्रेवल कर लिए, और हम क्या जानना चारे हैं? हम जानना चारे हैं कि उसने जर्नी स्टार्ट कब की थी? तो जर्नी स्टार्ट कब की थी? उसके लिए हमें क्या जान लेना चाहिए? हमें ये जान लेना चाहिए, कि 3-8 हिस्से को ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा? अगर 2 गंटे लगे होंगे 3-8 हिस्से को ट्रेवल करन जरनी का अध़्धा time travel करने में half time travel करने में अगर 4 गंटे लगते हैं तो पूरा time travel करने में 4 into 2 बटे एक 8 गंटे लगते हैं अगर किसी भी जर्नी का 2 बटे 3, 2 थर्ड ट्रैवल करने में 4 गंटे लगते हैं, तो पूरी जर्नी करने में 4 इंटू 3 बाइ 2 टाइम लगता है, तो अगर 11 बटे 24 हिस्सा जर्नी का ट्रैवल करने में 5.5 गंटे लग रहे हैं, तो पूरी जर्नी को ट्रैवल करने में 5.5 का मत तो देख लो 3-8 जरनी में करने में कितना टाइम लगेगा पूरी जरनी ट्रैवल करने में जितना टाइम लग रहा है उसका 3-8 लगेगा बस इसको सोल कर लो 11 से 11 गया 8 तिए 24, 13 तिए 9 बटे 2 यानि कि 5.5 गंटे 3-8 टाइम ट्रैवल करने में 5.5 गंटे लगते हैं यहां पर 6.5 गंटे लगेए हैं उसको अब अगर सर वो ये पूछ ले कि कितने बजसे उसकी जर्णी खतम हो जाएगी, ऐसे ही चलता रहे, बहुत ही सिम्पल है, देखो, उसने जर्णी कईजरकी कर लिए है, उसने जर्णी कवर कर लिए है, फाई 6, तो रहे कितने इगई है, वण 6, त आप ये देख लो, कि 1-6 जर 24 दो घंटे और लगेंगे 1 6th because 1 6th बची है ना 5 6th कर लिए तो शाम के साड़े चाहिए खतम भी कर देगा शुबह साड़े चाहिए चल पड़ा था एक तो यह है जी मामला दूसरा मामला क्या है सर दूसरा इससे easy मामला है मैं आपको अंडर्शेंडिंग देना चाह रहा था fraction कि यहां पर यहां पर 38 है यहां पर 56 नों 8 हो चेका sam Lunch कि ठीक है तो उसने कितने बजे जर्नी start किते हैं में पता नहीं लेकिन 11बजे तक उसने कितने क्लूम्टर चल दिया था पूरी जरनी मैंने 24 किलमेटर मान ली तो 3-8 24 का 3-8 8-24-3-9 9 किलमेटर चल चुका था वो 11 बजे तक ठीक है फिर उसने मेरे को 4.5 बजे बताया कि मैंने बोला कि हाँ बई कितनी दूर गया है तो वो पूरी जरनी का 5-6 डिस्टेंस उसने कवर कर लिया था तो 24 का 5-6 6-24-24-25 वो 20 किलमेटर चल चुका था ठीक तो मुझे पता चला कि ये 11 बजे तो 9 किलमेटर चल चुका था टोटल साड़े 4 बजे टोटल 20 किलमेटर चल चुका था यानि कि ये 11 किलमेटर एक्स्ट्रा चला गया कितनी देर में, अब मुझे पता चला, कि साड़े पांस गंटे में, साड़े पांस गंटे का डबल है न वो, साड़े पांस का डबल है गयारा, साड़े पांस गंटे में गयारा किलोमेटर जा रहा है, यानि कि एक गंटे में दो किलोमेटर जा रहा है, और ये नो किलोमेटर और चुका यहांपर 0 किलोमेटर से यहांपर 9 पिलोमेटर ही आचुका तो 9 किलोमेटर जाने में उसको कितना टाइम लगा होगा सब्ते हुआ गहां यहां से 645गे विस्ठाट किती है ऐनिकि precThese चाट'd किती स्फ़ार इंप खतम कितने बज़े करेगा टोटल जर्णी कितनी है 24 किलोमेटर की 20 किलोमेटर आ चुका है 4 किलोमेटर और आगे जाना है विया 4 किलोमेटर अगर और आगे जाना है 2 गंटे लगेंगे एक गंटे में 2 किलोमेटर जा रहा हो तो 2 गंटे में 4 km जाएगा तो 3.45 बजे के बाल, 3.6 PM पर खतम कर देगा एक लिर है ठीक है यह पुछेगा टोटल जरूनी कितने गंटे की है आप सब कुछ बता सकते हों यहां पर 12 गंटे की है सुभे 3.6 से शाम के सब इच्छे लेकिन उसके लिए स्टाटिंग और ढंडिंग टाइम निकालना जरूरी निया पुरी जर्ट निए बताने के लिए कितने घंटे की हैं मिल्जाने में एक सबता तो 24 घंटे港 दर जाने में man rides one-third of the distance from a to b at the rate of x km per hour a से लेकर b तक जो distance है ये माल लो a है ये b है उसके one-third distance को x km per hour की speed से travel कर रहा है तो अगर ये पूरा distance 3 है one unit distance को x km per hour की speed से travel कर रहा है if it traveled and then he could have written from a to b and back again अहाँ चलो ठीक ऐसे कर लेते हैं तो पूरा distance अगर 3 unit है तो उसमें से एक unit को इधनी speed पर travel कर रहा है and the remainder जो बचा हुआ distance है उसको 2y km यानि कि जो दो unit distance बच गया है उसको 2y km per hour की speed से travel कर रहा है ठीक है और ये क्या बोल रहा है आगे if he had traveled at a uniform rate of 6z km per hour अगर वो 6z km per hour की speed से चलता then he could have written from a to b and back again in the same time इस बात को समझने के कोशिस करियेगा ये बोल रहा है कि अगर यहाँ पर उसने क्या किया है उसने एक unit distance को x km per hour की speed से travel किया दो unit distance को 2y km per hour की speed से travel किया तो यहाँ पर कुछ time लग गया होगा कुछ time यहाँ पर लगा कुछ time यहाँ पर लगा 1 upon x यहाँ पर कितना time लगा distance upon speed 2 upon 2y और वो क्या बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं कि a से b और b से a तो total कितना distance travel करना पड़ जाएगा यह एक unit है यह दो unit है यह पूरा तीन unit है तो जाकर वापीस आएगा तो 6 unit distance travel करना पड़ जाएगा तो 6 unit distance को अगर वो 6z speed से travel कर रहा है तो उतना यह time लग रहा है जितना इन दोनों जगह लग रहा है यहाँ पर जो time लग रहा है और यहाँ पर जो time लग रहा है सेम है मैंने time को equate कर दिया ठीक है दो एकम दो 6 एकम 6 तो 1 by x प्लस 1 by y is equal to 1 by 6 3 equation कहां आया है आया हूए exam का equation CDS में आया हूए और CDS, SSC, state exam के questions आपस में इदर उदर गूमते रहते हैं बिलकुल इनमें कोई फरक नहीं होता और बहुत ही basic understanding का equation था ना कुछ जादू ही किया है मैंने कुछ भी नहीं किया क्यों कि मैं जादू-गर हूँ नहीं, यह बता हूँ अब, three cars travelled, three cars travelled distance in the ratio of 1 is to 2 is to 3 if the ratio of the time of travel is 3 is to 2 is to 1 then the ratio of their speeds is equal to, आपको एक बात ध्यान है partnership के अंदर partnership के अंदर मैंने क्या बताया था, कि जो profit है वो दो चीजों पर depend करता है, partnership topic ध्यान होगा ना प्रोफिट डिपेंड करता है कि किस बंदे ने कितने investment की है और कितना time के लिए investment की है तो कभी कभी क्या होता था आपको investment का ratio बता दिया जाता था दो अलग अलग बंदों की time का ratio बता दिया जाता था तो मैंने क्या बताया था कि जो profit का ratio है profit किस ratio में बटेंगे वो होएगा कि इन्वेस्टमेंट किस रेश्यो में हुई है इन्टू टाइम का क्या रेश्यो है कि इन्वेस्टमेंट का क्या रेश्यो है मतलब कि यहीं से फोर्मला बन रहा है प्रोफिट बटे में टाइम आ जाएगा इन्वेस्टमेंट कि प्रोफिट का क्या रेश्यो है बटे में time का क्या ratio है कितने time के लिए रुपे invest किये is equal to investment का ratio profit बटे में time is equal to investment तो ये हरेक उस चीज पर लागू होती है ये ratio वाली चीज है जब formula इस form के हो A is equal to B into C जब इस form के formula हो हरेक उस जगा लागू होएगी तो यहाँ पर भी अपना formula इसी form का है है की नहीं है distance is equal to speed into time इसी form का है दो चीज होगा product एक तीसरी चीज के वराबर है तो यहाँ पर किस किस चीज का उसने ratio बता रखा आपको तीन situation बता दी तीन बता दे चार बता दे फरक नहीं पड़ता उसने तीन कारों का बता दिया उनके distance के traveled का ratio बता दिया और उनके time traveled का ratio बता दिया और speeds का ratio पूच लिया simple सी बात है कि उनके distances का जो ratio है उन ratios को time के ratio से divide कर दो आपको speed के actual speed नहीं मिलेगी ratio को ratio से divide कर दो ratio मिलेगा तो speed का ratio निकालना है इनके distances का क्या ratio है 1 is to 2 is to 3 distance का ratio और time का क्या ratio है 3 is to 2 is to 1 बास यह speed का ratio आजाएगा distance upon time distance के ratio को speed के ratio से divide करो के तो time का ratio आजाएगा यह simple सी बात clear वही profit and loss वाली वही understanding वही partnership वाली वही understanding clear तब मैं क्या करूँ ऐसे number से multiply कर दूँ की fraction ना रहें 3 2 और 1 का LCM यानि की 6 से multiply कर दूँ तो 6 से multiply करूँगा तिनो ratios को 3 दू नीच है और यह तो कटी गया अब 6 से भी मैंने क्यों किया कैसा कैसा इनसान हो मैं 3 से multiply करेंगे यह तो कटी गया यहाँ पर 1 यहाँ पर 3 यहाँ पर 9 1 इस्टू 3 इस्टू 9 clear है जी clear है अब इसी understanding को एक बड़ी equation से test करूँ यह बताओ अलागी यहाँ पर कुछ understanding जो हमें चीए वो आपको plane geometry में दूँगा वो मैं पहले ही बता देता हूँ अगर हमारे पास एक square है ABCD अगर हमारे पास एक square है ABCD और इसके mid points को जोड़ कर इसके यह जो mid points है इनको जोड़ कर अगर एक square बनाया है तो अंदर वाले square का जो perimeter है वो बाहर वाले से half होता है अंदर वाले square का जो perimeter है इस blue, sky blue blue is square का जो perimeter हो बाहर वाले white square के perimeter से half है तो जो extra knowledge आपको चाहिए थी वो मैंने दे दी है क्योंकि यह plane geometry knowledge है बाकि अब करो तो यह यह बोल रहे हैं कि ABCD is a square track ABCD PQRS is another square track such that PQRS are midpoint of A, B, B, C, C, D and DA respectively two friends Karan and Taran are standing at P दो friend करan और Taran वो P पर खड़े हैं करan runs on the track ABCD जो करan है वो तो बाहर से भागता है बाहर से ऐसे जाएगा ऐसे ABCD white वाले पहे और जो तरण है वो अंदर से भागेगा ठीक है जी the ratio of their speeds उनकी speeds का ये ratio है ठीक है जी speed का ratio बता दिया find the ratio of their times उनके times का ratio बताना है time taken by them to complete one round तो थोड़ी देर पहले मैंने क्या बता है थाबको कि बाहर वाला जो square है उससे half perimeter होता है तो ये जो करan है ये कौन सा distance भागेगा ये बाहर वाले square के perimeter परी माप परी तो भागेगा करण जो है ये अंदर वाले square के perimeter परी माप परी भागेगा तो इनके distances का ratio तो मापको बता चुका हूँ करण और तरण करण और तरण के distance का ratio मापको बता चुका हूँ करण double distance भाग रहा है क्योंकि अंदर वाले square का perimeter half है तो यह half कैसे है plane geometry का concept है मेरे भाई आगे पता लग जाएगा बहुत ही easy है distance का ratio यहीं पर पता चल चुका है square की formation के कारण और speed का ratio वो भाईजाब बता चुके है examiner आपको 2 is to 3 तो time का ratio कैसे आएगा time का ratio आएगा distance बटे speed वो में पहले है आप मजाग कर रहा है जब मैं बोल रहा था chair question बचे हैं अब 3 question बचे हैं अब seriously 3 question बचे हैं जब फसा लेता हूँ मैं बत्तों मैं equation बदाओ तो यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं यहाँ आपको बताना चाहूंगा देखो percentage के अंदर हमने concept किया था क्या concept किया था a is equal to b into c अगर हमारे पास सीज़े इस format में है अगर मैं आपको बोलूँ कि b की value को मैंने double कर दिया और c की value को मैंने 3 गुना कर दिया तो इसका a के उपर क्या impact होएगा आप बोलोगे sir a तो 6 गुना हो जाएगा हो जाएगा की नहीं हो जाएगा इसको practical example से समझते हैं आपका कुछ खर्चा है दूद के उपर ठीक है आप दूद की कुछ quantity consume करते हो quantity को लिटर में लिख लेते हैं आप कुछ लिटर दूद पिते हो रोज ठीक है और आपके दूद का कुछ rate है price है पांस रुपे किलो दस रुपे किलो तीस रुपे किलो अभी पच्पन रुपे लेटर चल रहा है दूद आपको पता हो तो कहीं कहीं 60 होएगा हैली वाला 60 है दूद यात पच्पन ही दे जाता है भाई ठीक है तो अगर मैं ये बोलूम आपके मन में आई मैंने आपके पंप मार दिये कि बोड़ी बनाओ ये करो वो करो तो आपने बोला अब से दुगना दूद प्योंगा तो आपने जो कंजबस है आप जितने लेटर दूद पी रहे थे उसको डबल कर दिया और आपके दूद ये ने को पता चल गया इसको दूद की सक्त चुरूरत है भाईसाब ये दूद की न रुकेगा नहीं अब इसके दिमाग में फितूर चाया बोड़ी बनाने का तो उसने जो रेट है उसने रेट को तीन गुना कर दिया और किससे लोग है आप इस से आपके जो दूद का घर्चा वो कितना हो जाएगा वो छह गुना हो जाएगा ये क्लियर है एक्जकली सेम चीज है time and distance पर लागू होगी कि नहीं होगी क्यों लागू नहीं होगी distance is equal to speed into time यही तो format है यही तो format है दो चीजों का product तीसरे के प्रापर तो इस question में यह understanding use करेंगे कैसे देखो सरा if a person travels अगर मैं आपको यह बोलूँ थोड़ा सा और कर लेते हैं तो speed is equal to distance upon time यह clear है अगर मैं आपको यह बोलूँ कि आप है ना आप 30 km पर आर की speed पर अपने college में जाते हो 30 km पर आर की speed पर अपने college में जाते हो और आप मस्त पहुंच जाते हो मैं मैं आपका professor हूँ फिर मैंने आपको बोला यह अच्छा तो मैंने आपके college को उठवा कर सरकवा दिया दूर करवा दिया मैंने college को उठवा कर ठीक है तो मैंने आपके distance को क्या करवा दिया double कर दिया ठीक है और आप college में पहुंचने के लिए एक गंटा लेते थे मैंने क्या क कोलेज shift कर लिया जो भी है और आप एक गंटा लेते थे कोलेज तक पहुंचने में फिर मैंने क्या किया मैंने कोलेज के timing को पहले करवा दिया कि आपको सिरफ अद्धा गंटा मिले तो time अब आपको कितना time मिलेगा आपको अद्धा time मिलेगा तो आपका distance दिस्टन्स तीन गुना हो गया आपका time अद्धा गुना हो गया आपको तीन गुना distance करना है और अद्धे time में करना है तो speed के ऊपर पता है क्या impact पढ़ेगा distance तीन गुना हो गया time half ? तो ये दो ऊपर जाएगा तो speed 6 गुणा हो जाएगी सर इसका क्या मतलब है speed 6 गुणा हो जाएगी अगर आज अब आपको time पर college पहुंचना है न तो पहले से 6 गुणा speed पर पहुंचना पड़ेगा क्यों सर क्योंकि 3 गुणा distance हो गया तो 3 गुणा उसके कान speed आपको करनी पड़ेगी और मैंने time व्याददा कर दिया अब ही कम time में जाना है तो speed ज्यादा चीए इस कान आपको double speed इसके कान करनी पड़ेगी 3 गुणा इसके कान आपको 6 गुणा speed पर जाना पड़ेगा चीज समझ में आगी आप करें question को उड़ा देंगे question को if a person travels at a speed of 48 km पर आर अगर एक बंदा 48 km पर आर की speed से जाए तो he will reach his destination on time वो time पर पहुँच जाएगा उसे कोई दिक्कत नहीं है यानि कि उसकी speed कितनी होनी चीए उसकी speed 48 km पर आर होनी चीए लेकिन अब क्या हुआ देखना he covers two-third of his journey in five-sixth of the time उसने two-third जर्नी को five-sixth time में cover किया at what speed should he travel to cover the remaining distance to reach his destination on time उसने कुछ जर्नी कुछ time में cover कर ली उसने कितनी जर्नी cover कर ली भाई sir उसने two-third cover कर ली कितने time में cover कर ली उसने five-sixth मैं आपको easiest way में equation कर वाऊंगा पर उसके लिए थोड़ा base बनवाना जरूरी है आप इस question को like five to six seconds में उड़ा सकते है ठीक है max एक बार मतलब पढ़ने के बाद of course उसने two-third जर्नी five-sixth time में cover कर ली वो normally कितनी speed पर जा सकता था normally 48 km पर आर के speed से चलता रहता time पर पहुंच जाता उस बंदे ने गडबड की है पता नहीं कितनी speed पर गया होगा ठीक है तो speed किस पर depend करती है distance और time पर तो अब मुझे एक बात बताओ उसको कितना distance travel करना है करना है हम किसीज में interested है कितना करना है सर distance तो उसको one third travel करना है तो एक बटे तीन गुणा distance एक बटे तीन गुणा travel करना है total के comparison में बोल रहा हूं वो total 48 km पर आर पर जाकर काम चला सकता था तो total जो भी उसका distance है उसके comparison में अब उसका distance जो उसको करना है वो एक बटे तीन गुणा distance travel करना है आप बुलोगे जी हां सर ताइम कितना है उसके पास टोटल टाइम के कमपेरिजन में 5-6 टाइम वो ले चुका है सर उसके पास 1-6 टाइम ही है तो डिस्टन्स एक बटे 3 गुणा हो गया टाइम एक बटे 6 गुणा हो गया तो स्पीड कितने गुणा होगी यहां से पता चल जाएगी एक बटे 3 गुणा एक बटे 6 तो 2 गुणा 3 गुणा स्पीड पर जाना पड़ेगा उसे 48 की स्पीड थी 96 की स्पीड पर जाना पड़ेगा सर क्या एक्ट्वेशन एक्ट्वल में आते हैं हाँ वहीं से उठाए मैंने टाइम पर पहुंचा दिती है एक बुट्रड डे डिस्टन्स इन फाईव शिक्स तो टाइम हम उसमें इंट्रेस्टेड नहीं है उसने कितना कवर कर लिया हम इंट्रेस्टेड है कितना बचा है उसमें कितना टाइम लगेगा तो मैं पूछ रहाऊं कि distance कितना बचा है 2 थर्ड कवर हो गया हमें distance upon time करना है distance 1 थर्ड बचा है sir मैं एकजाम में लिखूंगा 1 थर्ड डी बाई टी भी नहीं लिखूंगा distance 1 थर्ड बचा है time कितना बचा है sir 1 by 6 बचा है distance 1 थर्ड तीन गुणा है time 1 थर्ड 6 गुणा है speed को 2 गुणा करना पड़ेगा यह चीज अचीज अचीव करने के लिए 1 थर्ड distance को 1 थर्ड डिस्टन्स को 1 थर्ड टाइम अचीव करने के लिए speed को 2 गुणा होना पड़ेगा डिस्टंस कितने गुना हो गया बता दिया गया है, time कितने गुना हो गया बताले दिया गया है, तो उत्तरा जाएगा, speed कितने गुना हुई, 2 गुना, 48, 96, 96 कुना speed पर काम बन जाएगा, ऐसे और question करना चाओगे, आप बोलो और मैं न कराूं, बोलो, ऐसा हुआ है कभी, निक 3 4th of the distance in 2 3rd of the time उसने कितना distance cover कर लिया if he covers 3 4th of the distance 3 4th distance cover कर लिया तो बचा कितना है भिया Sir distance तो 1 4th बचा है ठीक है पहले के comparison में 1 4th distance travel करना है 2 3rd of the time उसने ले लिया टाइम कितना बचा है Time Sir 1 3rd बचा है तो Speed कितने गुणा हो जाएगी Speed 3 4 गुणा उसको 3 4 गुणा करने पड़ेगी Speed Distance के उपर कितना impact आया Time के उपर कितना impact आया मैंने लिख दिया है तो को इक वर 3 4th of the distance in 2 3rd of the time हाँ ठीक है तो Speed जो हो तीन बचा चार गुणा हो जाएगी सरकिस के तीन बचा चार गुणा उसने बता रखिए एपर्शन हैस्टू कवर एडिस्टेंस ओफ 160 किलमेटर इन 15 आर्श Distance और टाइम दोनों बता रखिए हैं तो Speed क्या होएगी? Distance अपॉन टाइम यह उसकी Normal Speed है Normally Speed पर वो कर्श रखता है लेकिन उसने बीच में क्या किया? उसने 3 4th distance को 2 3rd time में ट्रैवल किया मतलब भया Normally Speed से नहीं चला अलग-अलग Speed पर उसने किया ऐसा काम करने के कारण उसको अब 3 4th करनी पड़ेगी अपनी Speed पहले यह Speed हो नहीं थी Distance upon time तो इसका 3 4th देखो मुझे एक बात पता है क्या? यह 40 है यह 3 है 120 की 158 यह 120 होता है यह पता है तो Speed will be 8 km पर आ रहा हूं मजाग कर रहा हूं यह बात नहीं पता है मुझे एक बात पता है क्या? कि यह जो मापको Concept करवा रहा हूं ना इसमें मान के या वैसे मैं आपको करवाओंगा वो समझने में easy होएगा वो time ज्यादा ले लेगा तो यह थोड़ा सा समझने में आपको थोड़ा सा खुद का दिमाग लगाने की जुरूत है बच्चे ऐसे होएंगे जिनको यह अभी उतना clearly समझ में नहीं हा रहा होगा मुझे पता है और वहाँ पर requirement मेरे साफ बताने की नहीं है मैं तो बहुत ही साफ तरीक के से बता रहा हूं वहाँ पर requirement है थोड़ी दिर आपको time वैतीत करना इस question के साथ इस concept के साथ इन questions को तीन अमन ट्रेवल से certain distance at x km per hour है इंदा return जरनी he covers अमन ने क्या किया कोई distance x km per hour पर उसने travel कर दिया ठीक पूरा distance यहां से लेकर यहां तक okay he covers in the return जरनी जब वो वापिस आने लगा he covers 20% of the same distance उसने same distance का 20% जो है वो 35% time में cover कर दिया यहां पर मैं distance लिख रहा हूं यहां पर मैं time लिख रहा हूं for the remaining part of the journey if his speed is y km तो मुझे एक बात बताओ normally वो x km per hour पर इस पूरे distance को x km per hour की speed जए इस पूरे distance को कर देता है कुछ time यह उतने ही time में cover करना चाह रहा है इसने 20% distance cover कर लिया 35% इसने time ले लिया तो distance बचा कितना है distance बचा है जी 80% time कितना बचा है time बचा है जी 65% तो मैं पूछना चाह रहा हूं कि speed के उपर क्या impact पड़ेगा यह जो बची खुची जरनी है इसकी speed कितनी करनी पड़ेगी normally अगर x की speed से चलेगा तो बड़ी आ time में पूरा distance cover हो रहा है जितने time में उसको cover करना है लेकिन वो गड़बड करते हैं in question में यह बंदे यह कम distance या ज्यादा distance सल देते हैं speed के इसाब से तो बाद में इनको बढ़ानी या गड़ानी पड़ती है तो distance के उपर क्या impact पड़ा कि distance point 8 times या तो आप point 8 times लिख लो 80% है ने की point 8 times या फिर percentage में ही रहने दो distance कितना हो गया 80 बटे 100 गुणा 80 बटे 100 गुणा distance travel करना है कितने time में 65 बटे 100 गुणा time में percentage में रहने देता हूं बटे में 100 बटे में 100 क्यों करना है तो distance और time का speed पर इंपेक्ट आएगा वो भी देख लेते है 16 बटे 13 तो क्या है भाई साब 16 बटे 13 गुणा हो जाएगी speed पहले के comparison में यह जो distance है यह 16 बटे 13 गुणा speed पर कवर करना चाहिए अगर वो उतना ही time में cover करना चाहिए तो याने कि यहाँ पर वो बोल रहा है speed y km पर आ रहे है याने कि यह जो speed है यह उसकी 16 बटे 13 गुणा है याने कि y is equal to 16 बटे 13 गुणा of x तो it implies that 13 y is equal to 16 science इन questions को करने का decid best method है पर थोड़ा सा आपको time व्यातीत करना पड़ा ने अपड़ा है अपको सेखने में थोड़ा सा टाइम व्यातीत करना पड़ा अपड़ा है वी समझ मेंझा नहीं आ रहा है तो बार-बार इन questions को देखाना अपने अब समझ में आ जाएगा circum刑न है समझ तो इस वीडियो के अंदर इतना ही अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं बार-बार प्रेक्टिस करते रही हैं ठीक है हेलो डियर आपका इस वीडियो के अंदर बहुत बहुत स्वागत हैं अभी हम ताइम एंडिस्टन्स की दूसरी वीडियो के उपर आ गए हैं करने वाले हैं हम इसके अंदर क्या करने वाले हैं relation between time speed and distance time speed and distance के भी इसमें एक बहुत ही बहतरी relation हम करने वाले हैं आपको मजा आ जाएगा यह सीखने में इंटरस्टिंग होगा और हमेशा की तरह अपना pen अपनी notebook अपना दिमाग है और अच्छे से अपना दिमाग याने की 100% attention अच्छे से तियार होके comfortable होकर बैठिए ठीक है बड़ी आ पोस्टर में बैठिए हैं ताकि आप जल्दी ना तक है और inspire होकर बैठिए कि यार रगड़ देना है आज ये वीडियो हैं दोनों मिलकर रगड़ेंगे इस वीडियो ठीक है तो start करें फिर चलि into time ठीक है तो इनके बीच में जो relation है मैं आपको तीन तरीके से बताऊँगा number one same relation को बिलकुल आपको practically visualize करके बताऊँगा मैं इसलिए लिख रहा हूँ practically की spelling मुझे पता नहीं आखर में दो L आएंग या एक L आप online देख लो है अपने exam में misspelled word आते हैं तकि मैं ना भूल जाओं तीसरा माप को बताऊँगा जी direct indirect variation से variation से लिख लेता हूँ और दूसरा माप को बताऊँगा formula से ठीक है ठीक है ठीक है जी देखो जो सबसे पहले practically मैं आपको बताता हूँ इनके बीच की relation है वो देखो सबसे पहली relation है कि speed is inversely proportional to time यहाँ पर हमारे सामने तीन variable है एक distance है एक speed है एक time है total तीन चीज़े मैं दो दो को उठाऊँगा कि किनी भी दो के बीच में क्या relation है तो जब मैं आपको speed और time की relation बता रहा हूँ तो यहाँ मैंने speed is inversely proportional to time if T is constant अगर distance हो constant हो change नहीं हो रहा क्या यहाँ पर मेरा मतलब क्या है यहाँ पर यह मतलब है बाई कि माल लो आपको अपके home से लेकर आपके home से लेकर आपके college तक जाना है ठीक है आपके घर से आपके college तक तक तो आपके घर से लेकर college के बीच का distance वो तो चैं वो तो constant ही रहता है, तो distance constant हो गया, तो अगर आप ज्यादा speed पर जाओगे, तो आपको कम time लगेगा college में पहुँचने के लिए, हमने speed बढ़ा लिए, आप normally जिस speed से जाते थे, हमने उसे speed को बढ़ा दिया, तो आपको normally जो time लगता था, आपको time कम लगेगा, अगर आप मंद speed पर जाओगे, कच्वे के माफिक, आपको time ज्यादा लगेगा, तो speed or time universally proportional होगे न, ये बढ़ रहा है, तो ये घट रहा है, ये बढ़ रहा है, तो ये घट रहा है, अगर आपने अपनी speed को double कर दिया, college में जाने की speed को double कर दिया, आपकी girlfriend या boyfriend वहाँ पर बन गए है, अब आपको बहुत जल्दी जाना है, आपने अपनी speed को double कर दिया, तो आपको time आदा लगेगा, तो speed or time एक दूसरे के universally proportional है, याने कि दो situation के अंदर, अगर आपके speed का ratio 2 is to 3 है, हम दो situation माल लेते हैं, जैसे एक तो student A है, एक student B है, दोनों यहाँ पर एकी PG के अंदर रहे हैं, एक हम इनको पलट सकते हैं, 3 is to 2 होगा, अगर उनकी speed का ratio, बस शर्ते, सर्त क्या है कि distance constant हो, अगर तीन बंदे हैं, सर अगर तीन बंदे हैं, A, B, C, इनकी speed का ratio 2 is to 3 is to 4 है, तो क्या 4 is to 3 is to 2 होगा, नहीं, यह मा आपको पहले बता चुका हूँ, कि जब चीजे inversely proportional होते हैं, मेर पलट दिया, otherwise वो one by में होता है, इन सब को आप क्या करोगे, आप 12 से multiply करके ठीक form में ले आओगे, यह चीज़ समझ में आगे कि speed is inversely proportional to time, speed or time एक दूसरे के inversely proportional होते हैं, एक बढ़ेगा, जितने गुना बढ़ेगा, तो दूसरा उसका reciprocal गुना होएगा, speed 3 मटे 2 गुना कर अगर distance constant, तो यह मैंने आपको formula से practically समझा दिया यह तो, कोलेज का example लेकर practical life में, यहाँ पर आपको feel हो रहा होगा कि हाँ, अब मैं आपको समझाता हूँ जी formula से, देखो ज़रा formula के उपर नजर मारते हैं, इसी चीज़ को, distance is equal to speed into time, और मैं आपको यह बोल दूँ कि यहाँ आपर यह d जो है, यह constant है, तो मैंने आपको percentage के अंदर एक चीज़ बताई थी, कि a is equal to b into c, अगर हमने a को constant रखना है, ऐसे question कराये थे, कि area of a rectangle is equal to length into breadth, अगर area को constant रखना है, और length 3 बटे 2 गुणा होगी, तो breadth को 2 बटे 3 गुणा करना पड़ेगा, कराये थे कि नहीं कराये अगर 2 चीज़ों का product constant है, तो अगर 1 तीन बटे 2 गुणा होई, तो दूसरी 2 बटे 3 गुणा हो जाएगे, अगर d constant है, speed को double कर दिया, लेकिन इन दोनों का product उतना ही आना चीए, क्योंकि d तो constant है, d तो उतना ही रहना चीए, आपने इसको double कर दिया, तो इसको half करना पड़ इसको करना पड़ेगा, ये बात समझ में आगी, exactly same चीज़ को दूसरे नजरिये से मैंने दिखा दिया, दूसरे perspective से, ठीक, then next is variation, variation से कैसे बताऊंगा मैं, मैंने आपको variation करवाई है, ratio and proportion के अंदर, z हाँ करवाई है, उस formula को पकड़ो एक बार, d is equal to s into t, ठीक है, तो d को मैं उधर लेकर जा रहा हूँ, s into t, बटे में d is equal to 1, मैंने सारे variable एक तरफ एक टे करती है, तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, कि जो भी variables, एक दूसरे के, जो भी variable, एक दूसरे के, डंडे के एक तरफ होते हैं, वो inversely vary करते हैं, और जो डंडे के एक दूसरी तरफ होते हैं, वो directly vary करते हैं, यानि कि speed or time एक दूसरे के inversely proportional है, speed or distance directly proportional है, speed or time or distance directly proportional है, क्योंकि distance time के दूसरी तरफ है, तो दोनो directly proportional है, directly vary करेंगे, distance बढ़ेगा तो time बढ़ेगा, बस रते सर्त है कि तीसरा अगर constant होतो, और अगर थोड़ा हलका हलका दुन्दला समझ में आ रहा है, एक दीवात ने, तो टेंशन मतलो, मैं बताई इस तरिके, मतलब मैं चीज़े ही इस लेवल की बता रहा हूँ, आप टेंशन मतलो, ठीक, क्योंकि जिस तरिके समें चीज़े बता रहा हूँ, आपको जितनी भी काम की चीज़े, सारी समझ में आ रहा है, तो मैंने speed और time का relation बता दिया, अब मैं distance और speed का बता दूँ कि distance is directly proportional to speed if time is constant, if t is constant, ठीक है जी, तो देखो, अगर मैं आपको यह बताऊं कि time constant है, आप हो और आपका दोस्त है, आप हो और आपका दोस्त है, a और b, ठीक है, और मैंने बोल दिया कि भी time constant है, आप दोनों को मैंन दी कि यह ले भी भाईक, यह ले भी भाईक, और एक गंटे के लिए भाईक चलानी है, दोनों ने, ठीक है, time constant कर देखो, दोनों ने एक गंटे के लिए भाईक चलानी है, तो जिसकी ज्यादा speed होगी, वो ज्यादा दूर जाएगा, या फिर ऐसा बोल सकते हैं, जो ज्याद ज्यादा दूर गया, इसका मतलब उसकी speed ज्यादा है, प्योंकि time constant है, same time के लिए चल रहे है, if time is constant, distance is directly proportional to speed, किल्कुल, practical understand ही गई, दूसरा, फोर्म ले से अगर मैं बात बताओ, तो formula को पकड़ के यहाँ पर ले कराते हैं, कि distance is equal to speed into time, एक बात बताओ, यह formula है, आपने इस distance पर क्या फरक पड़ेगा, तो distance भी बढ़ जाएगा, क्योंकि time तो उतना ही है, अब time को change नहीं कर सकते, यह नहीं कि speed को बढ़ाया और time को घटा दिया, distance same रख दिया, ना distance को आत नहीं लगा सकते, बहुत बुरी तरह पीट्टू है, ठीक है, तो अगर आप speed को बढ़ाओ गटाओगे, तो distance भी बढ़ जाएगा, speed को घटाओगे, तो distance भी घट जाएगा, अगर आप distance को घटाओगे तो, क्योंकि time को घटा नहीं सकते हैं, और distance बनता है इसके और इसके product से, यह नहीं कि speed को घटाना पड़ेगा, यह चीज़े directly proportional हो गए, ठीक है, तीसरा तरिक का, वो तो formula वाला, variation वाला तो फिर होई गया, clear, एक ही बार में हो जाता है, उसमें तो clear, distance is equal to speed into time, distance नीचे चले जाता है, सारे variable को एक जिगा लेकर आकर पता लग जाता है, कि कौन किसके directly है, universally vary कर रहा है, formula को, तो यह तो clear होई गया था, कि यह distance हो, speed के भी directly proportional है, time के भी directly proportional है, थर्ड चीज, थर्ड चीज, distance is directly proportional to time, if speed is constant, if s is constant, वही से, देखो, सबसे पहले practical को यह example लेकर समझते है, यहाँ पर speed constant है, मालो मैंने आपको और आपके दोस्त को दो बाइक किसाब भी दी किये लो भाई, और हमने speed को constant कर लिया, मैं खाँ, दोनो 60 की speed पर चलाओगे, अगर ज्यादा speed पर चलाओगे, तो मार पड़ेगे, ठीक है, clear है, आप दोनो 60 की speed पर चलाओगे, सिद्धे, ठीक है, तो, जो ज्यादा time तक जाएगा, time के ओपर कोई पाबंदी नहीं, कोई कितनी दूर चल सकता, कितने भ चलाओगे, कब तक चलोगे, तो, speed मैंने constant कर दी, कि 60 की speed पर चलना है, देखूँगा, किस के अंदर कितना stamina है, तो, जो ज्यादा time तक चलेगा, ज्यादा time तक चलेगा, वो ज्यादा distance travel कर लेगा, फिर इसका उल्टा, जिसने ज्यादा distance travel किया है, क्योंकि speed तो मैंने change करने समना कर दी ती, वो ज्यादा time तक चलाओगा, if s is constant, d is directly proportional to time, distance के अंदर जीते गुना change आएगा, time के अंदर उत्रे गुना change आएगा, इसको formula से भी कर शकते हैं, हैं वही, d is equal to s into t, अगर मैंने s को constant कर दिया, कि s को कोई हाथ नहीं लगाएगा, अपने distance को बढ़ाना है, अ अब time को बढ़ाओगे, distance बढ़ जाएगा, time को बढ़ाओगे, distance कर जाएगा, simple सी बात है, time 2-3 गुना करोगे, distance 2-3 गुना हो जाएगा, इन सारे के अंदर मैंने आपको क्या बताया है, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, कि माल लो अपने पास, दो दोस्तें, a और b, अगर उनकी speed का ratio है, 2-3 और वो same distance travel कर रहे हैं, तो उनके time का ratio हो जाएगा, 3-2, जितना time उन्होंने लिया है, उस distance को travel करने का, अगर d constant है, आपको speed और time में से 1 का ratio मिले, तो आप दूसरे का निकाल सकते हो, उससे ultra ratio होगा, अगर time constant हो, और 2 situation के अंदर, time constant है, distance और speed में से 1 का ratio given है, मालो, speed का ratio दे दिया, उसने, 2-1 ratio है, time constant है, उस situation के अंदर, दोनों चीजोंने same time के लिए travel किया है, उसने भी उतनाए time लिया, उसने भी उतनाए time लिया, तो उस case में आप बता दोगे कि distance का ratio भी 2-2 नहीं होएगा, speed or distance directly proportional है, तो यहाँ पर ऐसे पलट मत देना 1 इस to, inversely proportional में पलटते हैं, time constant है, जिसकी ज़्यादा speed होगी, उसने ज़्यादा distance travel कर दिया होगा, clear है, तो question में हम समझेंगे न, कि यह वाली situation है, यह वाली है, यह वाली है, वो हम question के अंदर समझेंगे, clear है, या फिर यह वाली situation है, आप समझ गए, अगर speed constant है, तो दोनों situation में distance का जो ratio होई, ratio time का आजाएगा, time का जो ratio होई, ratio distance का आजाएगा, clear है, समझ गए, concept मजएदार है, questions में मज़ा आ जाएगा, बिल्कुल, tension मतलो, आपका बड़ा भाई, जब आपके साथ है, कभी भी attention मतलियागरो, आपको समझ में आएगा कि नहीं, number one, कभी भी attention मतलियागरो कि हमारा content identify की नहीं, relevant है की नहीं, एक भी percent की tension नहीं लेनी, सिर्फ आपके जिम्में मैंने एक चीज़ सोड़ रखी है, क्या, क्या आप इसको repeat कर सकते हैं की नहीं, और कितनी बार repeat कर सकते हैं, इसको regularly पड़के, बीच में कई बार ऐसा time आएगा, आप down चल रहे होंगे, कम समझ मैं आ रहा होगा, पुरानी चीज़ों को बूल रहे होंगे, कोई नहीं, सिर्फ एक चीज़ आपके हाथ में, क्या, नहीं समझ मैं आ रहा है, जैसा भी time चल रहा है, बुरा अच्छा, क्या आप उस दिन पढ़ रहे हैं, की नहीं, that's it, आप अच्छा पढ़ रहे हैं, की that's it, clear है, सिर्फ ये जिम्मा रखो अपने हिस्से, कि बस फढ़ा ही करनी है, कभी दिमाग तेज चलेगा, कभी मंदा चलेगा, कई सारी चीज़े अपने दिमाग को एफेक्ट करते हैं, क्या अपता कोन सी चीज़ आपके दिमाग को एफेक्ट कर रहे है, बट आपने इम इमांदारी से टाइम निकालना है, बस उसकाम के लिए, आपकी इतनी जिम्मेवारी है, अगर इतनी जिम्मेवारी आपने निभादी, मैत के अंदर कोई माई का लाल नहीं होगा, जो आपको रोक पाएगा, मैं बता रहो, और हाला कि गाइडेंस में सारे सब्जेक्ट से र तो यह उसी डेस्टीनेशन सेम डेस्टीनेशन की बात कर रहे है, एक ही डेस्टीनेशन पर जा रहा है, एक ही डेस्टीनेशन पर बी जा रहा है, उसी डेस्टीनेशन पर पहुंचने में, एक ही डेस्टीनेशन पर बी जा रहा है, उसी डेस्टीनेशन पर पहुंचने में, distance तो उसने constant बता दिया तो speed का ratio है a और b का 3 is to 4 तो time का ratio हो जाएगा 4 is to 3 अगर a 4 unit time ले रहा है तो b 3 unit time ले रहा है अब वो time के बारे में कुछ information बताएगा आपको देखो a takes 20 minute more तो यहाँ पर आप ratio में देखोगे कि a तो a की unit time जादा ले रहा है और वो बोल रहा है 20 minute इसका मतलब एक unit की value है 20 minute 20 गुना है असलिए चीज़े तो क्यों ना हम 20 गुना कर दें तो 20 चो के 80 80 minute ले रहा है a और 20 तो यह 60, 60 minute ले रहा है b clear है अगर a उस distance को travel कर रहा है तो 80 minute ले रहा है b उस distance बदलने के लिए बोला है गंटों में तो मैं 60 से divide करूँगा 60 कम 60 एक बुटे 3, एक बुटे 3 का क्या मतलब है 20 minute एक गंटा 20 minute यह वैसे कहां गया था मेरा दिमाग यह वैसे भी दिख रहा है एक गंटा 20 minute 60 से divide करने की क्या ज़रूरत है चलो जो भी यह बताओ A and B travel the same distance at speed of 9 km and 10 km उसने बताया कि नहीं कि same distance travel कर रहे है अच्छा जी distance constant बता दिया दोनों बंदे एक ही distance travel कर रहे है और उसने आपको इनकी speed बता दी speed है 9 और 10 तो speed का ratio क्या हो गया यह exact speed है ठीक है तो हम इन speed को use कर सकते हैं जैसे मैं पिछला question में जाना चाह रहा हूँ अगर पिछले question के अंदर किसी ने आप से distance पूछा होता तो distance होता है जी speed into time तो आप किसी भी situation से निकाल सकते हो माल लो एक distance travel कर रहा है उसको A travel कर रहा है या B travel कर रहा है अगर आपने distance निकालना है तो A की ही सहब से निकाल लो A की क्या speed थी A को कितना time लगा या फिर B की क्या speed थी B को कितना time लगा कोई भी बंदा यहां से पानी पत जाएगा तो उसकी speed और उसका time देख लो परक थोड़ी परता है कि रामफल गया था तो इतना distance आया था और भाईया मोहन गया था तो इतना सोहन गया था तो इतना किसी के हिसाब से हम निकाल सकते हैं तो इस question के अंदर हमें time तो exact पता लग गया था 80 मिनट लेकिन speed एगजेक नहीं पता थी speed का ratio ही पता था तो यहाँ पर exact distance हम नहीं निकाल पाते हैं किसी की भी मदद से नहीं निकाल पाते हैं यहाँ पर उसने exact speed बताई है यह सिरफ ratio नहीं बताया है exact speed बता थी तो ratio तो of course मिली जाएगा ratio 9 is to 10 है तो time का ratio 10 is to 9 है तो जहाँ पर ratio लिखो वहाँ पर यह बिंदी जरू लिख देना कि यह ratio है यह exact चीज है तो time का ratio मिल गया और उसने हमें क्या बोला है उसने हमें बोला है भाई 8 takes 36 minutes more जो हो 36 minutes ज्यादा ले रहा है हमारे ratio के हिसाब से तो एक मिनट ज्यादा ले रहा है एक्चुल में 36 minutes तो मैं इनको 36 गुना कर रहा हूँ 36 गुना एक्चुल चीज है तो यहाँ पर ले रहा होगा 360 minutes यहाँ पर ले रहा होगा 9 into 36 minutes उसने क्या पूचा है the distance traveled by each हर एक बंदे ने कितना distance travel किया तो कहीं से भी निकालो आपके पास time है यहाँ है यह रहा एका time पूच रहा हूँ मैं जी हाँ है एकी speed है हाँ यह actual speed है है distance मिल जाएगा जी हाँ speed into time बी की मदद से मिल जाएगा definitely बी का time है है बी की speed है कहीं से भी निकालोगे एक उत्तर है speed है 9 km पर आर और time है 360 minutes तो इसको गंटे में बदल दूँ यह km पर आर है तो यह आर्ष में होना चीए 6.37,9.44,45 km clear बहुत ही basic equation यह समझाना आया की नहीं आया है यह बताओ एक car covers certain distance in 4.5 hours if the speed is increased by 5 km पर आर तो हमेशे आपको क्या होगा दो situations या तीन situations मिला करेंगी 98% प्लस 99% आपको दो ही situation मिला करेंगी इस equation में एक car covers certain distance in 4.5 hours एक car जो है 4.5 hours में distance cover कर रही है अगर speed को 5 km बढ़ा दे तो it would take half hour less तो यह दगंटा कम लेगी तो मैं इसमें interested नहीं हूँ कितना कम लेगी मैं interested हूँ देखो examiner क्या करेगा examiner आपको दो situations की या तो time बताएगा या speed बताएगा time बताएगा तो आपको दोनो situation का time बताएगा या दोनो situation की speed बताएगा इन दोनों मेंसे एक चीज उसको जरूर बतानी है अगर वो solve करवाना चारा है तो एक चीज का ratio मिलते ही आपको दूसरी चीज का ratio मिल जाएगा पलट दोगे और उसके बार में वो कुछ information देगा ऐसे करता है तो यहाँ पर दोनो situation का time बता दिया पहले उसको 4.5 आर्ष लग रहे थे अब उसको 4 आर्ष लग रहे है अद्दा गंटा कम और आर्ष इन दोनों का ratio बताओ तो भाई यह 45 है यह 40 है अगर मैं इस point किस गए व 9 is to 8 लिखनी रहे और गलती कर रहे हो गलती नहीं होनी चीए किसी भी किमत पर चाहे कुछ भी करना पड़े चाहे लिखना पड़े गलती नहीं होनी चीए वस इनका ratio है 9 is to 8 तो speed का ratio है 8 is to 9 कोई distance है उसी distance को 4 गंटे में कवर कर रही है उसी distance को 4 गंटे में कवर कर रही है distance से इस तो time का ratio 9 is to 8 है तो speed का ratio 8 is to 9 होएगा उसने यह बताई है कि भाई उसने अपनी speed को 5 किलमेटर बढ़ाया था यहाँ पर तो speed के बीज में एक unit का gap है actual में करना है पांच unit का तो कर दो पांच गुना 8 45 किलमेटर पर आर यहाँ पर speed थी 9 55 किलमेटर पर आर यहाँ पर speed थी speed into time distance आया पड़ा है speed into time distance आया पड़ा है find the slower speed of the car slower speed बताओ distance पूछा ही नहीं slower speed 40 किलमेटर पर आर है कि ले रहे हैं are you enjoying or not आपको मजाना जी इन questions के अंदर एक पहले मैं आपको बिल्कुल आसान आसान questions करवाऊंगा यह जो हम lecture कर रहे हैं इसके अंदर इस understanding के distance speed or time की relation के जितने भी question आते हैं उनके top के आसान आसान question करवाऊंगा आपके understanding को build करूँगा फिर अगला lecture होएगा उसके अंदर इनके mix question करवाऊंगा मैं आपको इकट्थे नहीं करवाऊंगा speed is universally proportional to time distance is directly proportional to speed इनके mix करवाऊंगा ताक आप खुद दिमाग लगाओ यहाँ पर क्या चीज़ यूज़ करूँ एंसा मतलो सारा जुगाड अपने पास अब बस question करते रहो the time taken in covering a certain journey decreases by 45 minutes when the speed is increased from 10 km to 20 km अगर speed को कोई बंदा 10 km से 20 km पर आर कर देता है तो time decrease हो जाता है दोनों situation में speed का ratio है 1 is to 2 तो time का ratio होएगा 2 is to 1 और time कितना कम हो जाता है speed को 10 की बज़ाए 20 करने पर वो बोल रहा है 45 minutes कम हो जाता है हमारे इसाब से तो एक unit कम हो रहा है उसके इसाब से 45 minutes इस चीज़ का भी देन रखा करो minute है या आर्श है क्योंकि यहाँ पर गुणा करने पर चीज़ उसी unit में आएगी 45 उनी 90 यहाँ पर उसको 90 minutes लग रहे हैं 45 है कम 45 यहाँ पर उसको 45 minutes लग रहे है what is the difference between the time taken when the same distance is covered at a speed of 40 km and 25 km per hour time के बीच में क्या difference होगा अगर same distance या तो चालिस की speed से cover किया जाए या 25 की speed से cover किया जाए अभी निकाल लेंगे कोई दिक्कत नहीं ठीक है तो पहले distance तो देख ले तो distance 90 minutes है 10 km per hour है clear है और यह minutes के अंदर पूछ रहा है तो मैं मिनट में ही रखूँ यहाँ पर अपने पास दो अपस है पहले मैं एक त्रिके से करके बता देता हूं आपको इसकी speed से इनके बीच में difference बताना है यहाँ पर भी हम ratio यूज कर सकते हैं क्या है यहाँ पर भी ratio यूज इड का ये ratio हो गया time का ये ratio हो गया मैं जिस्ट रेशो की देख रहा हूं इसमें कोई sense बनेगी कि नहीं तो एक का लो उतने मज़े आएंगे नहीं इसमें ठीका आप इसको 25 की speed से करें तो कितना time लगेगा इनके बीच का हमने difference बताना है ठीक है तो अभी देख लेते हैं जी पास्तिये 15 पाच आठे 40 पास्तिये 15 पाच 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 पत्चिस ये वाला बड़ा है इसमें से इसको गटाएंगे ठीक है डिफरेंस ही बताना है पास्तिये 15 आठ की सदे 13 मिनट का gap याने की सदे 13 मिनट का gap clear तमझे मैं आगी बात या फिर मैं बोल रहा था हमारे पास दो option है या मैं किसी इसकी बात कर रहा था मैं इसकी units को exactly आर्श में मैं बदलूंगा इनी मैं यह देखूंगा मुझे यह देखना है ना कि भाई 40 की speed से जाने में कितना टाइम लग रहा है 25 की speed से जाने में कितना टाइम लग रहा है अगर 10 की speed से जाने में इतना टाइम लग रहा है तो distance is speed into time तो मैं इसको 10 into 90 ही रखूंगा 10 into नबाब बोलोगे सरा आपने इसे गंटे में नहीं बदला क्योंकि मुझे minute में answer चीए अब मैं इसको divide कर दूँगा यह उपर क्या है यह उपर लिखा है speed into time मैं इसको speed से divide करूँगा तो मेरा time minute में ही आएगा यहाँ पर और मैं उसी चीज में interested हूँ कि अगर यह 40 की speed से जाए तो इसको कितने minute लग रही है तो यहाँ पर इसको minute लग रही है जी 45 बटे 2 45 by 2 इतने minute और फिर उसी तरिके से distance निकाला 10 into 90 अगर यह 25 की speed से जाए तो इसको कितना time लग रहा है तो 5 दूनी 10, 5, 18 तो इसको minute लग रही 22.5 तो 36 और 22.5 में 13 मिनट का गया है ऐसे भी देख सकते हूँ अदर्वाइस आप exact निकाल के भी देख सकते हूँ ठीके जी यह बताओ भी एक मैन विद 3 5th of his usual speed reaches the destination 2.5 अर्श लेट एक बंदा 3 5th speed पर चल रहा है याने कि 5 में से 3 की speed पर चल रहा है नॉर्मली वो 5 की speed पर चलता है लेकिन वो आज 3 की speed पर चल रहा है उसकी speed का रिशो बता रहे है नॉर्मली वो इतनी speed पर चल रहा है लेकिन आज जो नॉर्मली इतनी पर चलता है लेकिन आज इतनी पर चल रहा है उसकी speed का रिशो speed उसने 5 से 3 कर ली तो तो टाइम उसको 3 से पांच लगेगा जी पहले 3 युनिट टाइम लगता था तो आज पांच युनिट टाइम लगेगा लेकिन वह बोल रहें कि कि गंटे लेट हुआ है, हमारे according तो वो 2 गंटे लेट हुआ है, 2 unit लेट हुआ है, उनके according वो 5 गंटे लेट हुआ है, तो बताओ चीजे कितने गुना होगी, चीजे हो गई, final upon initial, 2 की बजाए डाही हो गई, चीजे कितने गुना होगी 2.5 by 2 या फिर इस डाही को आप माल लो 5 by 2 एक्चुल चीजे कितने गुना ही आपको कैसे पता चलेगा अगर 2 की जगे यहाँ पर 20 हो गया होता तो आप बोलते हैं सर 10 गुना होगी तो आप कैसे निकालते हो 10 गुना 20 बटे में 2 याप 20 कितने गुना है 2 का शर 10 गुना है तो ऐसे ही 5 बटे 2 बटे में 2 एक्चुल चीजे 5 बटे 4 गुना हो रखे हैं तो आपको एक्चुल चीजे मिल जाएंगे यह मैं आपको दिखा रहा हूँ आप कैसे निकालोगी कि कितने गुना करना है तो इस 3 का पांच पटेए रहर वा उसको पहलेए लगए थे नौर मली and Caleb is वह ऊपते च्हारो आरश में ट्रस्टेड में दीखना चाहा हूं आधर यूजल टैम ट्रीम ध discoveries द्रहर मोर्मलिष डेश्टिनेशन पर fino अगाल में पहुंचता था यह normally, normally speed को इतना रखता था, इतना टाइम में पहुंचता था तरी तने गंटे में पहुंचता था प्यारतिये बारह 3.75 आर्श इतना टाइम लेता था जी ले रहां और भी ओके ठीक है इसके आगे अभी इसी तरीके से करो आगे मैं जिस टाइब के एक्वेशन सोज रहा हूं वह आगे हैं यह वाले क्वेशन बताओ क्योंकि इससे पिछला जो हमने क्वेशन के है उसको एक और तरीके से कर सकते हैं काफी इजली वह माग गए एक अठे ही बता दूँगा वह सारे क्वेशन एक ट्रेन रणिंग एट 7 by 11 of its own speed एक ट्रेन जो है 7 by 11 speed पर ही चल रही है यह निकि नौर्मली उसकी speed 11 है तो वो सिरफ 7 unit speed पर ही चल रही है तो उसकी normal speed है 11 लेकिन वो आज के दिन चल रही है 7 की speed पर 7 11th speed पर चल रही है यह speed का ratio है तो उसको time अगर पहले 7 unit लग रहा होगा तो आज उसको time 11 unit लग रहा है भाई ठीक है और फिट्स on speed reached a place in 22 hours तो इसका मतलब क्या है धहान से पढ़ो एक पर वो उस प्लेस पर 12 hours में reach उसने किया है उन्होंने यह नहीं बताया कि वो 12 गंटे लेट हुई है कि इनके बीज में difference कहीं आपने यह आदत पाल ली हो कि 11 और 11 speed पर चल रही है तो वो 22 गंटे में पहुंची है तो देखो normal अगर 11 speed है तो आज वो 7 की speed पर चल रही है नॉर्मल उसको 7 unit time लगता है तो आज उसको 11 unit time लग रहा है और वो बोल रहे है आज उसको कितना time लग रहा है तो यानि कि 11 unit की जगा है 22 आर्श की speed कम करने के बाद उसको कितना time लगता है तो actual चीजे दो गुना है ठीक है पहले उसको 14 गंटे time लगता था नॉर्मल जब वो speed पर चलती थी तो तो 7 का double लेकिन actually वो पूछ क्या रहे है वो बोल रहे है है how much time could be saved if the train would have run at its normal speed तो देखो भी या नॉर्मली 7 उनिट टाइम लगता था आज उसको 11 उनिट टाइम लग रहे है तो कितने घंटे कितने उनिट लेट हो रही है च्यार उनिट अगर वो नॉर्मल स्पीड पर चलती तो च्यार उनिट टाइम बचाया जा सकता था च्यार स्पीड कम करने के कान 22 गंटे लग रहे हैं पहले 14 गंटे लग रहे थे तो कितने घंटे बचा लेगी अगर नॉर्मल स्पीड पर से लेगी तो 8 गंटे बचा लेगी तो आज के इस के कंपेरिजन में 8 गंटे टाइम बचाया जा सकता था ठीक ठीक यह बता हो, a student rides on a bicycle at 8 km per hour and reaches his school 10 minutes late, 10 minutes late हो जाता है बन्दा, अगले दिन उसने अपनी speed को 10 km per hour नहीं बढ़ाया, 10 km per hour तक बढ़ा दिया, increases his speed, देखो अब मेरी बात को दियां से सुनो, अगर इंगलीश वालों को बता रहा हूँ यहां पर, अगर यहां पर आएगा by, अपनी speed, increases his speed by 10 km, तो इसका मतलब है 10 km से बढ़ा दिया, 8 की जगए 18 करती, 10 बढ़ा दिया, अब है increases to 10, 10 तक बढ़ा दिया, इंदी में 10 तक की होगा न, तक बढ़ा दिया देखो, ठीक है, 8 से उसने अपनी speed को 10 कर दिया, तो पांच मिन उड़ पहले पहुंच गया, जैन्य कि जितने बज़े उसने पहुंस ना था, उससे पांच मिन उनट पहले यहां पर पहुंच गया, यह एक दिन की बात है, यह एक दिन की बात है, दोनों दिन है, डिस्टन्स तो सेम है, उसके स्कूल से, उसके घर का डिस्टन्स तो सेम है, उसके स्कूल से, उसके घर का डिस्टन्स तो सेम है, तो स्पीड का क्या रेश्यो है, पहले दिन स्पीड आठ थी, अगले दिन टाइम लग रहा था तो अगले दिन टाइम टाइम लग रहा था इन टाइम के बीच में कितने का फरक है रेशियो में एक उनिट का वहाँ पर कितना फरक है एक्चुल में देखो अब ध्यान से एक नमबर तो 0 से 2.5 आगए है एक नमबर 0 से 5 मिनट पीछे है तो 5 प्लस 2.5 7.5 मिनट का फरक होएगा ना दोनों सिच्वेशन के अंदर एक दिन तो 0.5 मिनट लेट जा रहा है अगले दिन उसने ये 0.5 मिनट नहीं बचाए शिरफ यह नहीं कि वो टाइम पर पहुंच गया टाइम पर पहुंच जाता तो टाइम से भी 5 मिनट पहले पहुंच रखा बंद तो इन दोनों सिच्वेशन के बीच में कितने का फरक है 7.5 मिनट का एक्चुल में फरक है 7.5 मिनट का एक्चुल चीजे 7.5 टाइम से या फिर 7.5 को मैं करना चाओंगा 15 अब हमने क्या निकालना है यहाँ पर आपको एक चीज बताओंगा how far is the school देखो 7.5 को भी यहाँ पर यूज कर सकते थे 7.5 को अगर आप 5 से गुना करोगे यह 7.5 को 4 से गुना करोगे तो अब को अच्छा कब मैसूस होगा जब 4 से करोगे even number है मजा आ जाएगा यहाँ पर मुस्किल होगा तो जब ऐसे distance निकालना हो तो ऐसे भी देख लिया करो कभी कभी तो 7.5 को अगर मैं 4 से गुना करूँगा तो दो बार double करना है 7.5 का double 15 15 का दो दिस्टेंस ठीक है तो एक गंटे में 10 किलोमेटर जाएगा इतनी स्पीड है तो 30 मिनट का मतलबाद 10 गंटा 2 गंटा 2 गंटे में 5 किलोमेटर चला जाएगा तो यहाँ पर ऐसे करने की भी जूरूत नहीं कि स्पीड इंटु टाइम इस इकलो डिस्टेंस तो होगी ना क इस इस तरह के कई क्वेशन आते हैं इस क्वेशन को करोगे स्टूदेंट वाक्स इस स्पीड आफ ड्ही क्लोमेटर पर आर रिचिस इस स्कूल एटीन मिनट लेट नेक्स यह आइप दिन तो बच्चों को यहाँ आध़त हो जाती कि अथारा और च्छागो जोड दूगा चोबिस से कंपेर कर दूगा एकिन ऐसे गिलती आप नहीं करन जिस वक्त उसने पहुंचना था एक दिन तो वो उस वक्त से 6 मिनट लेट पहुंचा ठीक है और एक दिन खलब एक दिन वो 18 मिनट लेट पहुंचा था एह 18-umum बांद अगले δिन स्पीड बढ़ाई फिर भी इस टाइम से 6 मिनुट बाद पहुंचा तो इन दोनो सिच्वेशन के पीच में 12 मिनुट का फरक है, यह समझ पारहे होगी नहीं, इन दोनों सिच्वेशन के बीच में 12 मिनुट का फरक है वो ऐसे equation भी बना सकता है कि एक दिन वो time से 5 मिनट पहले पहुंच गया उसने अपनी speed को बढ़ाई तो वो time से 20 मिनट पहले पहुंच गया इन दोनों situation में कितने time का फर्क होएगा इन दोनों situation में 15 मिनट का फर्क होएगा तो आप देख लेना कि दोनों बार लेट हो रहा है दोनों बार जल्दी पहुंच रहा है या एक बार जल्दी एक बार लेट हो रहा है ठीक clear है? ऐसे जल्दबाद जी में कोई काम नहीं करना ठीक अची तो दोनों दिन का उसने क्या बताया है? एक दिन वो speed उसकी थी 2.5 km पर आर speed का ratio अगले दिन उसने अपनी speed को he increases his speed by 1 km पर आर उसने अपने speed को 1 km पर आर बढ़ा लिया वह है अपनी गती 1 km पर आर बढ़ाता है ठीक है तो यानि कि 3.5 km पर आर उसने कर लिया तो point से point गट गए सिर्फ ratio में interested हूँ है 5.5.5.25 5.7.35 5.7 is the ratio तो time का ratio हो जाएगा 7.5 जैसे directly ratio लिख सकते हैं उसको काटे भी न हमारे पास actual speed पड़ी रहेगी इसको use करेंगे बाद में ठीक है अभी इनोंने time के बारे में क्या बता रखा है कि 12 मिनट का फरक है हमारे यहां तो 2 मिनट का फरक है यह बोल रहे हैं 12 मिनट का फरक है actual चीज़े 6 गुना है तो 7 चीके 42 यहां पर 42 मिनट लगी 5 चीके 30 यहां पर 30 मिनट लगी अब मुझे एक बात बताओ आप 42 से मल्टिप्लाई करने में आपको अच्छा लगेगा है 30 मिनट से मल्टिप्लाई करने में 30 मिनट तो एक गंटे का अद्दा है speed है 3.5 किलमेटर पर आर speed into time करना है एक गंटे में चीज 3.5 किलमेटर चली जाती है तो आद्य गंटे में कितनी दूर चाहिए कि उसको 30 मिनट लगे है तो इसका ज़स्ट हाफ कर देंगे एक गंटे में इतनी दूर जा रहे है तो यहां पर भी 42 by 60 से multiply करोगे तो आंसर तो यहां पर भी आ जाएगे लेकिन 5 mm यहां पर है तो चोटी मटी चीज़े हमने यूज करनी है 3.5 का अद्दा इस ती आंसर तो इट विल बी 1.75 ठीक है जिए क्लियर यह करो मैं पानी पी रहा हूं थोड़ा सा टाइम लेकर प्यूंगा उतने टाइम आपने करना है इसलिए टाइम लेकर प्यूंगा देखता हूं आप कर पाऊगे आप करें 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 अगा आप करें आप दोड़्या ने जानना को मैं आप कर दोड़े अ जर्दाद के जोड़ता है इतना तेजी इस से इन बार होरी हिंदी वालो औरी कि अ बास्पेशल जान देना बढ़े गाई बता देता हूं हिंदी में A runs twice as first as B A B से double तो नी तेजी से भागता है B runs thrice as first B C के comparison में तीन गुना तेजी से भागता है तो सलेजी कर लेते हैं तो इन्होंने speed के बारे में information दी है कि नहीं जी हाँ speed के बारे में दी है A जो हो B से double तेजी से भागता है और B जो हो C से 3 गुना तेजी से भागता है तो मैं C को मानना start करूँ ताकि अच्छा ऐसे chain बन जाए C की speed अगर 1 है तो B की speed 3 है हमें ratio पता लग रहा है A B से double है इसकी speed 3 है तो इसकी speed 6 है तो हमें speed का ratio मिल गया तो अब उसने क्या बोला उसने बोला कि किसी distance को C 72 मिनट में भाग रहा है तो A कितनी देर में भागेगा तो time के बारे में पूछ रहा है तो आप time का ratio ना निकाल लो वो कुछ भी पूछे का time के बारे में बता देंगे तो अगर speed का ये ratio है तो time का ratio होएगा आपने पास 1 by 6, 1 by 3, 1 by 1 सब को 6 गुणा करोगे क्योंकि speed का ratio reverse होता है universally proportional होता है 6 से गुणा करोगे तो 1 is to 2 is to 6 उसने क्या बताया है कि किसी distance को C 72 मिनट में cover कर रहा है यानि कि C कितना time ले रहा है 6 unit time ले रहा है इनके time का ratio है 6 की जगे 72 है 6 का 12 गुणा है एक कितनी देर में करेगा तो A का 12 गुणा 12 मिनट में करेगा B कितनी देर में करेगा 2 का 12 गुणा 24 मिनट में करेगा कुछ भी पूछ लेता A और B के time के विच्छन डिफरेंस क्या होगा तो दोनों के बीच में एक unit का डिफरेंस जाने की 12 होगा A और C के time के विच्छन डिफरेंस कितना होगा अगर कुछ भी वो पूछ लेता है यहां से हम बता बाते ratio से यह एक तरीक का है इससे भी आसान तरीक का बताता हूँ स्पीड और time का ratio inversely proportional कब होता है स्पीड और time का ratio inversely proportional कब होता है जब distance constant हो तो distance को मान लो अपनी मर्जी से मान लो कुछ भी लेकिन ऐसा मान लो जो 6 तीन और एक से डिवाइड होता हो तो distance को 6 मान लो आपकी कोई दिकत नहीं है आप kilometer में नहीं मान रहे है आप unit में मान रहे हो आप unit में मान रहे हो कुछ भी रंडम तो distance चाहिए unit है distance constant है इन सभी के लिए तभी time का ratio देख चाहिए एक कम चाहिए यहाँ पर time क्या होता है distance upon speed distance upon speed तीन दूनी चाहिए एक चीक के चाहिए यह लो डारेक्ट रिश्यो आ गया यहनि कि एक ऐसे number को divide करो जो इन सबसे divide हो रहे है उसका मतलब ही क्या है inversely proportional का मतलब यह है आप एक ऐसे number को divide कर रहे हो जो इन सबसे divide हो रहे है तो वह एक जाब से distance है ठीक है clear है तो उत्तर यहाँ पर आ चुका है उन्होंने एक के बारे में पूछा था उसकी value 12 आ गई थी option D क्यों बताओ के father and his son start at a point A with speeds of 12 km per hour and 18 km per hour respectively आप और बेटा बारा और अठारा की speed से चल रहे है and reach another point B if his son starts 60 minutes after his father at A and reaches B 60 minutes before his father तो देखो भाई मामला यह है यह point A है यह point B है दोनों यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रहे हैं तो दोनों situation में distance constant है की नहीं है same distance travel कर रहे हैं ठीक है और दोनों के बारे में क्या चीज़ बता रखी है time बता रखी है स्पीड बता रखे सर स्पीड बता रखे तो वहां से स्टार्ट करते हैं यहां पर लिख दिया फादर यहां पर लिख दिया सन ठीक है तो स्पीड का रेश्यो फादर की स्पीड कितनी है बारा बेटे की स्पीड कितनी है अठारा और यह एक्चुल स्पीड है जी एक्चुल स सन के बारे में, सन ने 60 मिनट बाद स्टार्ट किया था, और फिर भी अपने फादर से 60 मिनट पहले पहुंच गया, तो देखो, फादर चल चुके हैं, सन अभी चलने वाला नहीं है, एक गंटा रुकेगा, फादर चल रहे हैं, और एक गंटा पहले पहुंच गया, तो overall उसके सन ने कितनी जल्दी जर्नी कवर कर ली, कितना कम टाइम लिया उसने, एक तो एक गंटा लेट स्टार्ट हुआ, और एक गंटा पहले पहुंच गया, तो दो गंटे एक्स्ट्रा फादर चलते रहे, एक गंटा वैसे ही लेट स्टार्ट हुआ, और एक गंटा पहले है actual में 2 का difference है तो 2 गुना कर देते हैं 2 तीए 6 2 दुनीच यार किसने कितना time लिया हमारे पास है किसकी कितनी speed है exact हमारे पास है वो distance पूछेगा what is the distance between a and b बता देंगे 12 चीके बहतरी यहां से कर लो 18 चोके बहतर कहीं से भी कर लाओ exact question है यह अपने exam में आया हुआ है ठीक है clear है तो भी एक छोटी सी पैरी सी बात मैं आपको यहां पर समझाओंगा तो मैं आपको यहां पर एक दो तीन च्यार पांच question दूँगा ठीक है तो वो पांच question आपने करने एक screen पर find the missing values तो यहां पर क्या होएगा मैं एक बार आपको समझा दूँगा किस चीज के question दूँगा एक बंदा है वो अपनी speed को change कर लेता है change in speed होएगा कि माल लो कोई बंदा है वो अपनी speed को एक question मैं यहीं पर बना कर आपको दे देता हूँ एक बंदा है वो अपनी speed को 20% बढ़ा लेता है इसके कारण अगर कोई अपनी speed को बढ़ाएगा तो क्या होएगा वो जल्दी पहुँचेगा अपने घर से अपने office तक जा रहा है तो अगर अपनी speed को बढ़ाएगा तो जल्दी पहुचेगा ना भाई फिर तो late नहीं होएगा अगर मैं बोल दूँ कि किसी बंदे ने अपनी speed 25% घटा ली तो late पहुचेगा तो मैं आपको दो question दे रहा हूँ किसी बंदे ने अपनी speed 20% बढ़ा ली इसके कारण क्या हो रहा है वो 20 मिनट early जा रहा है 20 मिनट early तो मैं आपसे पूच रहा हूँ कि usually उसको कितना time लगेगा मलब usually 20 minute 20% अपनी speed बढ़ाने के कारण वो 20 मिनट जल्दी जा रहा है तो usually उसको कितना time लगता है usually का क्या मतलब है कि अगर वो अपनी speed क को नहीं बढ़ाता तो और अब उसको कितना time लग रहा है बढ़ाने के बाद इसको हम दो तरीक के से कर सकते हैं इसको मैं बाद में करूँगा 25% वाले को पहले एक बार आप ट्राइक करो दोनों तरीक के यहीं पर बताऊंगा आपको देखो तो दो situation है एक तो पहले वाली ह हो गई एक दूसरे वाली हो गई स्पीड 20% बढ़ा ली यानिकी 5 से च्छै करती बताओ यहां पर शैमत होगी नहीं 20% एक बटे 5 बढ़ा ली 5 पर एक बढ़ा ली 5 से च्छै करती तो दोनों situation में speed का रिश्यों 5 इसको ऐसे कर लेते हैं यह उसकी situation है normally यह उसकी normal speed है यहां पर उस जब उसने बढ़ा ली वह वाली speed है normally 5 unit time 5 unit speed होती थी बढ़ा कर उसने च्छै कर ली तो time का ratio होएगा 60 to 5 यहां पर बताया है 20 minute पहले पहले पहुंचा तो हमारे हिसाब से एक unit पहले पहुंच गया बढ़ा कर इनके हिसाब से 20 minute एक्चुल चीजे 20 गुना है तो 20 चीक है 120 तो normally वह 120 minute में पहुंचता है जब speed 5 होती है उसका normal time है 120 minute और अब speed बढ़ाने के बाद 20 500 अब उसको 100 minute लगे हैं देखो 20 minute बचा रहा है आप बोलोगे जरीश में क्या नया है यह तो हम कर चुके हैं भी पहले हम यही कर रहे है और क्या करें अब इसी question को दूसरे नजरिये से दिखाता हूं ठीक लिर वो चीज़ सिखाने के लिए equation ऐसे रखे हैं दूसरे त्रिक कैसे देखते हैं कैसे अब को यह बात तो पता ही है ना कि speed और time universally proportional अगर distance same हो तो हां जी speed जितने गुना होगी time उसका उल्टे गुना होगी तो time one third लगेगा speed पांच गुना होगी तो time one fifth लगेगा speed तीन बटे दो गुना होगी तो time two third लगेगा तो हम इन questions को mentally भी कर सकते हैं कई बार exactly ऐसे question आते हैं तो आपके पास एक और perspective होना चीज़ जो मैं भी देने वाला हूं दो method मिल जाएंगा आपको इनको solve करने के और दोनों जरूरी हैं समझने तो speed को 20% बढ़ा लिया तो मैं सिर्फ आपसे यह पूछ रहा हूं कि कितने गुना हो गई speed आप बलोगे sir 20% बढ़ाने पर चीज़ें 6 बटे 5 गुना हो जाते हैं 120 बटे 100 percentage में सिका था 6 बटे 5 गुना अगर speed 6 बटे 5 गुना हो गई तो time कित कम हो गई 6 पर 16 कम हो गई और यह बोल रहे हैं कि 20 मिनट कम हो गई आप मन में इतना सोच तकते हो कि speed 6-5 गुना होगी तो time 5-6 गुना होगा 5-6 गुना होगा का मतलब है कि 1-6 कम हो गया यह बोल रहे हैं कि 20 मिनिट कम हो गया यानि कि 1-6 की value 20 मिनिट है तो पूरा कितना होगा 20-6 120 यानि कि उसको नॉर्मली 120 मिनिट लगते हैं जो नॉर्मल स्पीड थी फिर से समझा रहा हूँ जो नॉर्मल स्पीड थी उस नॉर्मल स्पीड के कमपेरिजन में हमारी स्पीड अब 6 बटे 5 गुना हो गई तो जो normal time हमारा पहुंचने में होता था उसके comparison में हमारा time अब 5 बटे 6 गुना हो जाएगा अब हमारा time 5 बटे 6 गुना हो गया यानि कि कम time लग रहा है यानि कि 1 बटे 6 time कम लग रहा है तो उसे और ये तो बोल रहे हैं 20 minute कम लग रहा है कि अच्छा normal time का एक पुटे 6 गुना time 20 minute है नॉर्मली 120 minute लग रहे है एक पुटे 6 की value 20 है तो पूरे की तो 120 सर अगर इसमें new time पूछ ले तो फिर क्या ही दिक्कत है नया time 20 minute कम लग रहा है ना आप इस method से हमें से usual time निकाल पाओगे इसमें से 20 गटा तो वह सो आया पड़ा है नॉर्मली कम लग रहा है ज्यादा लग आपको पताई है तो एक और question करते हैं जी माल लो किसी बंदेने अपनी speed को 25% गटा लिया और अब उसको 30 minute बताओ 25% गटाने फिर लेट जाएगा जल्दी ऐसा चमतकार तो नहीं कर रहे हो कि 25% स्पीड भी घटाली फिर भी जल्दी जा रहा है लेट जाएगा न स्पीड गटाली तो तो 30 मिनट यहां पर मैं यह नहीं बताओंगा लेट यारली आपको अंदा जा लगाना है स्पीड घटी तो लेटी होएगा यार ठीक ओके 25% गट गई स्पीड स्पीड कितने गुणा हो गाई टीन उ ट्रला प्रे चैर तता ब्रॉट सबूस्वर झार और तो एकंद द्रूट kay एक एक क्श्ट्रा टीन पर याननि कि एक मिनट लेट हुआ है न 90 और 3620 अगर नया पूछे तो तो क्या आप इन questions को ऐसे कर पाएंगे मेरे भाई बहन दोस्त सखा बंदू कर पाएंगे जी जे समझ में आ गई अब पांच questions practice कर लें इसी चीज़ के उपर पांच questions है जी speed बढ़ाई है या घटाई है वो बता दी गई है अगर speed बढ़ेगी तो इसका हमलब बंदा जल्दी पहुंच रहा है कम करती तो इसका हमलब तो देखो जी speed कितने गुना हो गई 20 परशेंट जादा यानि कि आपके दिमाग में भी अचीज जाने चीज़ इसको हम mentally कर दें मैं लिखूंगा नहीं अगर आपका लिखने का दिल कर रहे तो आप लिख लेना मैं लिखूंगा नहीं तो द्यान से मेरी बात समझना 20 परश परशेंट गुना हो गई 20 परशेंट मोर तो टाइम पांच परशेंट गुना हो गया हो गया है यानि कि कितना कम लगना एक पटे च्शे कम होना और ये बोल रहे हैं 10 मिनट गवा तो यहनि कि एक पटे च्शे की वेल्यू दस मिनट है जितना भी normally टाइम लगता था उसका एक पटे 6 10 है तो actual 6 into the 60 होएगा usually उसको 60 मिनट लगते हैं अब कितने लग रहे हैं अब वो 10 मिनट speed बढ़ी है तो 10 मिनट कम लग रहे हैं उसको तो 50 मिनट आप कोई से अंदाजा हो जाएगा speed बढ़ी है तो अब time कम लग रहा होगा अब 50 मिनट लग रहा है usually उसको 60 मिनट लग वो जनरली यूजवल टाइम ही आप से उचते हैं clear यहां तक आप mentally easily पहुंच सकते हैं फिर एक step और आगए आप mentally ही पहुंच सकते हैं speed 40% ज्यादा कर दी उसके काण 12 मिनट बचार एक बंदा बारा मिनट जल्दी पहुंच रहा है तो speed कितने गुणा होगी 7 बटे 5 गुणा 140 बटे 5 गुणा तो time लगेगा 5 बटे 7 गुणा time कम कितना हुआ 5 बटे 7 यानि कि 2 बटे 7 कम हो गया 2 बटे 7 की ये value है actual कितना होगा बारा मिनट पहले पहुंच रहा है तो अब उसको 30 मिनट लग रहा है तो बताओ सारी वल्यू निकाल सकते मेंटली अकुछ लिख रहा हूँ कि अगर कैसे क्वेशन आते हैं डेफिनेटल याते तभी तो कुरा रहा हूँ ऐसे गंदे स्वाल मत पूचागरो 30% less speed जो हो 30% कम हो गई याने की 7 by 10 times हो गई 7 बटे 10 गुणा तो time 10 बटे 7 गुणा लगेगा पहले के comparison में 10 बटे 7 10 बटे 7 याने की 7 से 3 ज्यादा लग रहा है 3 बटे 7 गुणा ज्यादा लग रहा है यहां पूरत है बोल रहे है 6 बटे 7 गुणा की value यह है तो इसको 7 बटे 3 गुणा कर रहा हूँ तो खुद का दिमाग लगा और एक बार फिर से देख लो जहां पर मेरे को ऐसे लगेगा मेरे को और बैटर explain करने की जरूरत है मेरी तरफ से कमी हो रही है अब tension मतलो मैं इतनी honesty से पढ़ा रहा हूं कि मैं 5 मिनट का पोज live ही भीना वीडियो एडिट करके आपके सामने ले स सकता हूं उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है सोच के आपको और बैटर वे से पढ़ा दूँगा ठीक है और जहां पर आपके effort लगाने की बात है वहां पर आपको बता दूँगा कि यहां पर आपने लगा ठीक है बाई इतनी honesty से हम चल रहे हैं ठीक है इतना काम हम कर सकते ह को अब स्पीड को किसी बंदे ने 1.25 टाइमस कर दिया वह कैसे भी इनफोर्मेशन हमें दे सकता है परसेंडेज में देदे टाइमस में देदे स्पीड को उसने 1.25 टाइमस कर दिया तो इसके कान क्या हुआ अब उसको 40 मिनट लग रहे तो बताओ कितने मिनट लेट हुआ या यूजवल उसका क्या टाइम है यह इनफोर्मेशन हमने पर नहीं है स्पीड को उसने कितने गुणा कर दिया उसने 5 बटे 4 गुणा कर दिया यानि कि अब उसको टाइम लग रहा होगा 4 बटे 5 गुणा इन सारे क्वेशन को हम रेशो में तरह से कर शकते हैं जो हम अब पहले 5 लगता था आज 4 लगा होगा इसको तो ऐसे ही करने में फायदा वेगा 4 की जगह 40 है 5 की जगह 50 इसको तो रेशो से ही करने में फायदा होगा और प्रेक्शन से भी समझा सकता हूं बट वो पालतू की जैसे स्पीड 5 बटे 4 गुणा होगी तो टाइम 4 बटे 5 गुण तो तौन टाइम है ना इन्हedes हो गया तो उसको से परदे चार क्रोगे तो पुराने वाला टाइम हो गया उसको क्रो पड़े उसको परदे चार अगहे देग Ö उपर आने वाला टाइम और ये कितने मिनट लेट हो गया या जल्दी हो गया पहले यूजुली ये 50 मिनट में जाता था आज ये 40 मिनट में जा रहा है ये ये 10 मिनट अर्ली जा रहा है clear ठीक है किसी बन्देन अपनी स्पीड को 3 8 कम कर लिया अगर 3 8 कम कर लिया तो याने कि 5 8 कर लिया 5 8 कर लिया स्पीड 5 x 8 times होगी तो time 8 x 5 times होजाए नायम, normal से 8 x 5 times लगेगा याने की 8 x 5 times का क्या मतलब है नौर्मली 5 लगता था तो आज 8 लगेगा नौर्मली 5 लगता है तो आज आट लगेगा, change होने के बाद 5 x 3 g 015, 8 x 3 g 024 यहां पर किया आएगा वो कितना लेट यह जल्दी ओ रहा है वो लेट हो रहा है नौरमली 15 मिनट लगता है अब 24 मिनट लग रहा है तो वो 9 मिनट लेट और यहां पर नाम इसको नौरमली हम ऐसे भी कर सकते हैं उसने अपने स्पीड को 25 बढ़ा लिया यानि कि 4-5 कर दी तो टाइम उसको लगेगा 5-4 और यह बोल रहे हैं कि उसने 30 मिनट बचा लिए हमारे एक उनिट बचा लिया यह बोल रहे हैं 30 मिनट बचा लिए इसका 30 गुना एक रेशो का 30 एक्चुल चीजे तो 35-500 तो 1500 मिनिट लेता हूँ नॉर्मली अब कितनी ले रहा है 300 के 120-120 ले रहा है तो आंसर हो गहा है तो तेरे बहुती इजी है इससे क्यों नहीं करा रहे हैं आपको भी कोज समझ दोनों क्यों नहीं चाहिए इन दोनों में से कोई सी भी समझ आपको कोई क्यों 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 क बोल रहे है 30 मिनट कम लग रहा है एक पूटे 5 की वाली अगर 30 है तो पूरे की वाली 30 इंटू 5 देट होगी है ठाक या पैसे भी कर पाओ ठीक का जी यह देखो तो मेरे काव वो फ्रेक्शन वाली जी समझा दिया अब जहां पर जिस तरीके से मेरा दिल करेगा उस तरीके से बताऊंगा आप समझते हो ना if a man increases his speed by 25% he can save 30 minutes of the journey instead he if he increases his speed by 50% how much journey time he can save 25% speed increase करने पर वो 30 minutes बचा रहा है ओके जी अगर वो अपनी speed 50% बढ़ा देगा तो ऐसे मत करना कि 25 से डबल 50 है तो 30 का डबल 60 है 60 minutes बचा लेगा ठीक है ओके दोनों situation को अलगलग solve करेंगे speed अगर 25% बढ़ा लेता है यानि कि speed को अगर वो 4 से 5 कर लेता है यह speed का ratio है तो उसको time लगता है 5 is to 4 ठीक है time के वीच में कितना फरका वो एक minute बचा रहा है वो बोल रहे है 30 minute बचा रहा है ठीक है तो 30 पंजे डेड़ सो normally उसे डेड़ सो minute लगते हैं आज उसे 120 लगते हैं ठीक है जी तो normal time अपने पास आ गया डेड़ सो minute अब दोनों situation को फिर शे देखते हैं अगर वो अपनी speed को 50% बढ़ा ले यानि कि अगर वो speed को 2 से 3 कर ले normal speed 2 है तो वो बढ़ा कर 3 कर ले तो time 3 is to 2 लगेगा ठीक है तो व normally उसको कितना time लगता है पहली situation में ये normal speed थी ये बढ़ाने के बाद थी 25% बढ़ाई थी normal speed थी बढ़ाने के बाद थी तो normal time हमारे पास 1500 unit आ चुका है तो अगर इस 3 की value 150 minute है तो इस 1 की value कितने होगी 3 से कितना गुना है 50 गुना इस 1 की value होगी 50 minute तो वो 50 minute बचा ले ठीक है जी clear है उसी situation को बस दो बार लिखा है हमने है अब आगे बढ़ते हैं ये बताओ कि a man started his journey 40 minutes later than the usual time due to family fight घर में जगड़ा हो गया तो 40 minute लेट स्टार्ट की but due to urgent work he increased his speed to 160% और हां इस question को mentally भी कर सकते थे जैसे उसने अपनी speed को 25% बढ़ाया तो speed होगी 5 बटे 4 गुना time लगेगा 4 बटे 5 गुना एक बटे 5 गुना कम एक बटे 5 की value यह है तो normally उसको time लग रहा है 30 minutes अब उसने speed कर ली 3 बटे 2 गुना 50% बढ़ा के तो उसको time लगेगा कितना speed 3 बटे 2 गुना हो गई तो time लगेगा 2 बटे 3 गुना बचेगा कितना एक बटे 3 गुना तो normal time फिर उसको याद आया कि office में तो डाट पड़ेगी तो उसने अपनी speed को 160% बढ़ा लिया यहां पर आपको एक मैं प्यारी सी बात बताना चाहूंगा एक बात याद आगी कि भाई कई बार होता क्या है कि जो आपकी उमर में जो बंदे हैं और वैसे तो कई बार बड़े आज तक तो मरगो कुछ नहीं हुआ मरगो 10 साल होगे चलाते हुए देखो ऐसा नहीं आपने अभी ऐसा कोई बंदा देखा है मैं बाई को तेज चला रहा हूं और मैं 30 बार मेरा हाथ तूट चुका है 20 बार नांग तूट चुकी है बार बार नहीं हो तो accident कि आज तक तो ए एक बार भी नहीं हुआ एक बार भी नहीं हुआ तभी तो आप सामने कड़े हो एक बार होने में बहुत ज्यादा कई लोग यह सोचते हैं कि हम बहुत ही ज्यादा स्किल्फुल है या फिर हम तो गलती नहीं करते देखो माल लो कोई बंदा गाड़ी तेज चला रहा है वह बहुत ही भेंकर skillful है लेकिन आपके मरने के लिए किसी और के मरने के लिए हाथ पर टूटने के लिए ये नहीं है कि आपके अंदर skill की कमी है तभी आपके हाथ पर टूटेंगे गाएं आ गई, बकरी आ गई, भैंस आ गई, बंदा आ गया, बच्चा आ गया किसी और की भैंकर गलती हो सकती है और आप एक uncontrollable speed पर चल रहे हैं जिस पर नहीं चलना चाहिए तो मालो गलती किसी की भी हो फिर आप बलो की गलती तो उसकी है मालो गलती किसी की भी हो, आप मर गए तो does it matter की गलती किस की थी मैं मरतों गये, लेकिन मैं तो उसकी गलती से मर गया कोई कम से कम मेरी गलती तो नहीं थी, नहीं न आपकी family वाले दुखी हो जाएंगे accidents ऐसे बार बार नहीं होते एक बार ही होएगा दो बार ही होएगा major उसी में आपके अकल टिकाने आ जाएगी हो सकता आप दुबार अब आई कि अगड़ी को हाथ भी ना ला incident मेरे ध्यान में आ गया, हमारे office में एक बंदा था उसका scooter पर accident हो गया, उसकी pair में कुछ ऐसा गड़बड हो गया है कि वह पूरी जिंदगी ठीक से वह ऐसे चलता था, ऐसे मतलब कि थोड़ी सी थी ठीव लव डिफेक्ट तो वह जब उस जगह से गुजरता नहीं जहां पर उसका accident था, एक तो उसने पूरी जिंदगी ओटो से आना स्टार्ट कर दिया, कभी भी scooter पर नहीं आता था, scooter चला नहीं जोड़ दी उसने, क्योंकि बहेंकर accident वह था, लेकिन कभी-कभी मजबूरी में चला रहा है, माल लो भी, बंदे को आती है, ठीक ठाक आती है उस दिन हो गई गलती, जैसे भी जिसकी भी गलती थी, एक जगह पर जब वो जाता ना, तो वो तेज चलाता, scooter, तो पिछे वाले ने पूचा कि भाई, जब भी तू इस रोड पर आता, तू मतलब इतनी तेज चला देता है, क्या पंगा है तरह, बोल रहा है, इस रोड पर पर लिए, एक तो 40 मिनट वो लेट निकला था, और एक 35 मिनट जल्दी पहुच गा座ा, तो 75 मिनट कम लिए उसने, नौर्मली निकलता था उसे 40 मिनट लेट निकला, तो 40 मिनट कम तो यहाँ पर उसको मिले, कभ़़ करने के लिए और 35 मिनट पहले पहुचके बैढ़ गया, 75 minute कम में उसने उस दिन distance को cover कर लिया तो speed उसने 160% कर दी तो normally 100 होती थी तो उसने 160 कर दी यानि कि ratio हो गया 5 is to 8 speed का normally 5 बढ़ा कर कर दी 8 तो time का ratio होगा 8 is to 5 हमारे equation के according यहाँ पर जो 3 है ratio में actual में 75 minute है 75 minute बचा के बैठा है एक्चल चीज़े 25 गुणा है और मिंटो में है 25 आठे 200 minute 200 minute यहाँ पर लग रही है बंदेगो 25 पंजे और आपको हमेशा एक और बात मैं हमेशा एक दोनों चीज़े नहीं निकालता है यहाँ पर उसने usual time पूचा है फिर तो आपको बताईए मेरे को करके दिखाने के ज़रूद में है same situation answer is option यह बताऊ उमीद है कि आपने किया होगा distance between two points A B is 110 km Manoj start running from A at a speed of 60 km per hour Ravi starts running from B Manoj यहाँ से भाग रहा है Ravi यहाँ से भाग रहा है यह A है यह B है Manoj A से भाग रहा है Ravi B से भाग रहा है यह 60 की speed पर भाग रहा है यह 40 की speed पर भाग रहा है यह meet at a point X यह कहीं न कहीं पर यह 60 की speed पर भाग रहा है यह 40 की speed पर यह यहाँ पर मिले यह point है इसका नाम है X तो Manoj ने यहाँ से लेकर यहां तक का distance travel किया रवी ने यहां से लेकर यहां तक का distance travel किया somewhere on the line A B what is the ratio of A X to B X A X और B X का ratio यहां पर बहुत ही प्यार से एक basic सी बात आपको समझाना चाहूँ देखो Manoj starts running from A at a speed of 60 km per hour and रवी starts running from B at a speed of 40 km per hour at the same time same time पर चले जिस वक्त यहां से Manoj ने भागना start किया उसी वक्त यहां से रवी ने भागना start किया और यह कहीना कहीं पर मिले मालो Manoj ने 9 बजे भागना start किया और रवी ने भी 9 बजे भागना start किया और suppose मालो यह 11 बजे मिले तो यह भी 2 गंटे भागा इसको भी दो गंटे लगे तो यहाँ पर मैं कहना क्या चा रहा हूं इस तरह की situation के अंदर दोनों बंदों ने same time लिया है चले same time पर हैं और यहाँ पर same time पर पहुंचे तो time क्या है time constant दो बंदे भाग रहे हैं उन्होंने भागने में same time लिया तो time constant है तो तीन चीज़े होती है distance is equal to speed into time तो अगर time constant है time change नहीं हो सकता इसका उतलब distance is directly proportional to speed speed is directly proportional to distance तो यहाँ पर देखते हैं क्या है अगर दोनों same time ले रहे हैं तो मनोज भाग रहा है 60 की speed से है आप अभी practically खुद भी visualize करो यह भाग रहा है 40 की speed से है तो जो बनदा तेज भाग रहा है दो बनदे आमने सामने से आ रहे हैं जो बनदा तेज भाग रहा है वो ज्यादा दूर तक का distance travel कर लेगा न वो बीच से थोड़ी सी आगए मिलेंगे exactly बीच में थोड़ी मिलेंगे exactly बीच में तो तब मिलते है दोनों की स्पीड सेम होती है तो इनकी स्पीड का क्या रेश्यो है जी इनकी स्पीड का रेश्यो है बीस ती है साथ बीस तुनी चालिस तो इनकी स्पीड का जो रेश्यो है ना भाई वही इनके distance का ratio जिसकी जितनी ज़्यादा speed उसने उतना ज़्यादा distance travel कर लिया है यह चीज clear है इसने यह distance travel किया है इसने यह distance travel किया है तो AX इस्टू BX का ratio होगा 3 इस्टू 2 इसको हम statement पढ़ने के बाद बिना कुछ लिखे कर्श रखते थे बटम आपको समझाना चाह रहा था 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 ठीक है clear है मज में आगे बात ओके आगे बड़े अभी सीज के उपर जो question आए हुए and distances directly proportional to speed करेंगे उसके बाद mix करेंगे आपको पता न लगे कि अभी किस टाइप की question कर रहे हैं क्या यह उसका एक बार थोड़ी से understanding बना दूँ बस तू बस इस a and we started simultaneously from cities p and q towards cities q and p यह बोल रहे हैं दो बस है a और बी वो cities p और क्यों से start करती है यह सहर है p यह सहर है q ठीक है तो p से start करती है towards q and p p से start करती है q की तरफ q से start करती है p की तरफ यानि कि वही दोनों आमने सामने से आ रही है the distance between p and q is 350 km if the ratio of speeds of a and b तो देखो दोनों अगर simultaneously start करती है आप इसने लिखा होगा यह लिखा simultaneously एक ही वक्त start करती है तो दोनों एक वक्त start करती है कही ना कहीं यह दोनों मिलेंगी तो दोनों ने same time लिया है इन्होंने distance अलगलग cover किया होगा वो depend करता है इनकी speed पर पर time दोनों ने same लिया है दोनों same time तक चली है अगर time constant है उसने दोनों की speed का ratio बता रहा है a और b की का 3 is to 4 इनके distance covered का ratio भी यही होगा तो आपको exam में ऐसा लिखने की जरूत है क्या यह चीज दिमाग में नहीं कर सकते है कि अगर time constant है तो अगर इनकी speed का ratio 3 is to 4 है तो इनके distance covered का ratio भी 3 is to 4 है तो क्या यह चीज लिखने की जरूत है नहीं यह मैं क्यों बता रहा हूँ कई candidate लिख at what distance from q दा बसी समीट तो देखो भाई यह कहीं न कहीं मिली होंगी इनकी speed का ratio 3 is to 4 यहां से a चली यहां से b चली इसने 3 unit distance travel किया होगा इसने 4 unit distance travel किया होगा ठीक है यह 3 unit distance है यह 4 unit distance है यह बोल रहे हैं q से कितनी दूर मिले तो total distance अगर शाथ है तो 7 का कितने गुणा है यह 50 गुणा है तो च्यार का 50 गुणा 200 200 किलम्टर दूर मिले होंगे क्यूं से क्लियर ठीक है अब आप इसको सोचो इस को मेंट लिकर सकते थे कि नहीं कर सकते थे ना अब आगे बढ़ते हैं कोई भी जल्दबाजी नहीं है इन questions को जल्दी solve करने की कई बार क्या होता है क्लास में बंदों को यह लगते है students को कि मैं बहुत जल्दी मुझे solve करना है जल्दी से बता दूँ फिर frustrated हो जाते हैं गलत निकालते नहीं आपके दिमाग में एक चीज होनी चीए क्या श्यान्ती और इसे पहले एक word मैं लगाऊंगा शिर्फ श्यान्ती नहीं परम श्यान्ती बिल्कुल relax रो आपके सीखने का time है कोई जल्दबाजी नहीं है जल्दी निकालोगे बढ़िया है बट इतना जल्दी नहीं करना कि गलत हो जाए तेज भागना बढ़िया बात है बट इतना तेज भागना ही बढ़िया बात नहीं कि मुझ के बलगे रहे हैं और दाट टूट जाए X और Y दोनों start करते हैं from the same place A to place B दोनों A से B की तरफ जा रहे हैं यहीं पर X है आमने सामने से नहीं आ रहे हैं यहीं पर Y है ठीक है से Which is 80 km away from A, A से 80 km दूर है यह 80 km दूर हमने माल लिया X travels 4 km पर hour slower than Y, X की जो speed है वो Y से 4 km पर hour slower है Y reaches और इन्होंने same time पर start किया है कि दोनों इकठे चले हैं Y reaches place B, Y place B पर पहुंचा and at once turns back Y place B पर गया यहां से ऐसे और फिर वापिस turn हो लिया ठीक and at once turns back meeting X 16 km from place B X को वो यहां पर मिला ऐसी जगह पर जो 16 km है place B से ठीक है Y ने क्या किया Y यहां पर गया because वो तेज चल रहा है और फिर वापिस हो लिया 16 km दूर मिला तो 80-16 तो 64 km X कितनी दूर चल पाया X सिरफ 64 km ही चल पाया था X उतनी देर में Y ऐसे जाकर वापिस आ गया 80 km भी चल लिया और 16 km एक्स टा चल लिया तो 80 और 16 टोटल कितना है 96 km 96 km चल दिया हो तो दोनों सेम टाइम पर चले थे कि नहीं चले थे आप बोलोगे जी हां सर चले थे तो X ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया X ने सर 64 km ट्रेवल किया Y ने सर 96 km ट्रेवल किया तो जो भी इनके distance का ratio है या exactly यह तो वैसे ratio नहीं है exact distance है वही इनकी speed का ratio होएगा भाई अगर time constant है तो distance और speed directly proportional होते हैं मैं बार-बार repeat नहीं करूँगा ना same चीज़ clear है ना जो भी distance का ratio भी speed का ratio इसको 32 से काट तो 32 2 जा 32 3 जा 2 is to 3 ratio तो speed का ratio 3 is to 2 होएगा ओ सोरी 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 ज्यादा ही भावनाव में नहीं बागे distance का ratio 2 is to 3 है तो speed का ratio भी 2 is to 3 होएगा clear है और इन्हों ने क्या पता रुका है कि इनकी speed के भीसे में 4 का gap है ratio के अंदर 1 का gap है यह बोल रहे हैं 4 का gap है इसने बोला कि एक जो है क्लिम्टर प्रहर स्लोगर दोड रहे है तो 4 गुना कर दो च्यार दुनी आठ च्यार थी बारहा दोनों की speed आगे है वाई की speed क्या है वाई की speed है बारह क्लिम्टर पर हार ठीक clear रहे जी हमाज में आगई बाग कर दोगे आगे से कि boy is standing on a railway breeze a b at a point c such that length a c is thrice the length of b c एक railway breeze है ऐसे होता है ना जैसे माल लो यह नदी है ऐसे rail की पठड़ी बीची है यह breeze हो गया a b बीच में नदी है ना आपको सामने का view भी बताया है एसे नदी बहरी है इसके उपर से rail का breeze है ठीक है यह यहाँ पर किसी point c पर खड़ा है इस breeze के उपर बीच में खड़ा है यहाँ से rail आई गिया यहाँ से rail आई यह बंदा बीच में है भाग भी नहीं सकता नदी में ही कूच सकता है AC distance 3 unit है यहाँ पर खड़ाया बन्दा अब ध्यान से सुनेगा तब बोई observe that a train had just entered the breeze from A यहाँ पर बोई खड़ा है उसको पता लगा कि यहाँ पर भाया train आ गई यहाँ से तुरंत A पर एक train अभी अभी पहुंची है और यहाँ पर खड़ा है यहाँ पर है train यहाँ पर है बोई तो अब यह भागएगा नहीं तो भी इसमें मारा जाएगा B की तरफ भागएगा just enter the breeze from A he can run with a speed of 15 km per hour towards B अब यह बन्दा वहाँ पर भागएगा B की तरफ 15 km per hour की speed से he can just escape just escape का मतलब क्या है जैसे यह B पर पहुंचा वैसे ट्रेन भी यहाँ पर पहुंच के साइड में वहाँ है वस ट्रेन निकल लगी तो यानि की बन्दा यहाँ पर पहुंचा और ट्रेन यहाँ पर पूची यहाँ पर कई बंदों को डाउट होता कि वह इसका मतलब थोड ट्रेन यहाँ से चलने जिस वक्त बंदा यहाँ से भागा उसी वक्त ट्रेन यहाँ से चली है उसने जैसे ही देखा कि ट्रेन और यार बरीज पर घुश चुके वह भाग लिया पूरी तेज 15 एक लोटर पर आर के स्पीड से तो दोनों ने सेम टाइम चलना श्टार्ट किय ट्रेन बी बी पर पहुंच गई बंदा बी बी पर पहुंच गया तो सेम टाइम टाइम कॉंस्टेंट है सेम टाइम में बंदे ने कितना डिस्टन्स ट्रेवल किया आप बोलोगे सर बोए ने एक उनिट डिस्टन्स ट्रेवल किया यहाँ से यहाँ तक का तीन और एक चार यह इनके distance traveled का ratio है same time में इनकी speed का ratio भी यही होगा यह distance और speed का ratio यही होता है आलग से लिकूँगा इन्यास के बाते से यहीं पर दिमांग लगाओ जो distance का ratio भी रेशियो speed का है बोए की speed बता रखिए एक unit की value है 15 km per hour तो एक का 15 गुना चार का 15 गुना 60 train की speed पूछे होगी 60 km per hour clear आगे बढ़े यह बताओ a man can reach a certain place in 30 hours एक बंदा एक जगह पर 30 गंटों में पहुँच सकता है उसका time बता दिया okay if he reduces his speed by 1 by 15 अगर अपनी speed को 1 by 15 से कम कर ले he goes 10 km less in that time उतने time में 10 km कम जाता है तो 2 situation है वो किसी जगह पर 30 गंटों में पहुचता है ठीक है मान गए अगर वो अपनी speed को कम कर ले तो उतने ही time में वो 10 km less आ रहा है उतने ही time में यान कि 2 situation है एक में speed ज्यादा है एक में speed कम कर लिए time दोनों में सेम है उतने ही time में यहाँ पर कम जा रहा है time constant है तो speed का क्या ratio है speed को उसने क्या कर लिया 1 by 15 कम कर लिया यानि कि 15 के उपर एक कम कर लिया 15 से 14 कर लिया time constant है तो speed का ratio 15 is to 14 है तो distance का ratio 15 is to 14 होएगा पहले अगर वो 15 unit distance जा रहा था उतने ही time में अब 14 unit distance आएगा speed क्योंकि कम होगी है ठीक है यहाँ पर यह क्या बोल रहे है find its speed per hour ठीक है तो डिस्टेंस का भी यही ratio होगा दोनों situation का और उसने क्या बताया है he goes 10 km less ratio के हिसाब से तो भी यह एक unit कम distance जा रहा है यह बोल रहे हैं 10 km कम distance जा रहा है तो actual चीज़े दसकुना है यह नहीं कि वह पहले 500 km जा रहा था आज वह 140 km जा पा रहा है स्पीड कम होने के कारण और वह कितनी देर में जा रहा था 500 km वह जा रहा था 30 आर्ष में 300 km जा रहा था find its speed per hour तो भाई इतना ही इस वीडियो के अंदर अभी हम क्या करेंगा अगले lecture के अंदर बता देता हूं कि आप मैंने आपको समझ दे दी basic basic question करवा दी है अब थोड़े से ओर बढ़िया question करेंगे हैं थोड़े से moderate question करेंगे इनी concepts के उपर लेकिन थोड़े से mix करेंगे कभी कोई सा आएगा कभी कोई सा आएगा ताकि आपको समझ थोड़ी सी ओर में strong कर पाऊं इनी concepts की अगले lecture के अंदर फिर उससे अगले में अगला concept start करेंगे अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं इन questions को repeat करके आना एक दो बार PDF से अगली वीडियो से पहले अलो डियर आपका इस वीडियो के अंदर बहुत-बहुत स्वागत है बहुती बड़िया बात है कि आप अपनी जर्णी को continue रख रहे हैं मैं आपको एक बात बताता हूं interesting से कि बहुत सारे ऐसे student होंगे जो इस course के अंदर इस वीडियो तक ही नहीं पहुँचे तो वो तो of course competition से या उठाई बहुत सारे ऐसे बनते हैं तो किसी course को एक time भी पूरा नहीं करते बार बार revise करने की बाद तो छोड़ी दो और हो सकता आप भी आगे जाकर छोड़ दो अगर आप अपने उपर उतना भरोसा नहीं कर रहे हैं या फिर उतने enough motivated नहीं है आपको दो बाते बताऊंगा तो number one आपको बहुत बड़ा पहाड़ नहीं उठाना है रोग चोटा चोटा काम करना है और number two अपने उपर भरोसा रखो आप उस दिन exam में कैसा perform करेंगे यह matter नहीं करता matter करता है कि आप repeated times अपने course को कर सकते हैं कि नहीं ऐसा करने से आपको कोई रोक सकता होता हो कोई आपका हाथ पकड़ रहा है कोई आपको आँखो क्या गया से कर रहा है कोई आपसे अपका phone से रहा है कि आप efforts उठाओ efforts लगाओ कदम उठाओ कि आप अपने लिए बड़ी environment बन pen notebook के साथ इसकी सुरुवात करते हैं इस lecture की बढ़िया तरीके से बैठो इस तरीके से आपके attention बने रहे lazy way में मत बैठो इससे पहले concept lecture 2 के अंदर हमने exactly वही concept पढ़ा है जिस concept के उपर हम यहाँ पर question करने वाले हैं इससे पहले भी हम question कर चुके हैं लेकिन इस concept lecture के अंदर जो question होएंगे थोड़े से और बढ़िया level के में लेकर आया हूं और वो mixed होएंगे कभी यह चीज यूज होएगी कि time is inversely proportional to speed यह speed is inversely proportional to time कभी यह चीज यूज होएगी कि distance is directly proportional to speed इसले concept lecture में कहा था मैंने उचीज आरेंज करके थी difficulty level के हिसाब से आरेंज करके थी typewise आरेंज करके थी इसमें उतनी better arrangement नहीं करी जानुज कर नहीं करी क्योंक आरेंजमेंट तो मं करी सकता हूं कभी किस टाइप का question आएगा कभी किस टाइप का question आएगा इस concept lecture के अंदर आकि आपकी practice हो सके आप सोचो कि अचाह यह ऐसे है practice हो जाएगी थोड़े से mixed question because exam में थो ऐसे ही आएगे न आपको पहले ऐसे तो नहीं बताया जाएगा किस टाइप की question हम कर रहे हैं इंटरस्टिंग रहेगा concept lecture 3 इससे पहले मैं यह assume कर रहा हूं कि concept lecture 2 के जो questions है जो हमने इससे पहले वाले concept lecture में किये हैं उनको minimum आप दो बार कर चुके हो मैंने उसके वीडियो के लास्ट में बोला था कि minimum दो बार करके अगली देखने मिनिमम दो बार आपका दिल करें तीन exam में आये हुए question है वहां से उठाय हुए बड़ी अबड़ी equation है exam में आये हुए equation का मतलब यह नहीं होता कि वह easy है यह नहीं होता कि वह difficult है exam में हर दरह एक equation आता है वह नी cycles with a speed of 15 km per hour he reaches at 11 a.m. अगर वह 15 km per hour की speed से cycle चलाता है तो गयार आपजे पहुँचता है 10 की speed से चलाता था तो एक पहुचता एक बार वह 10 की speed से cycle चला रहा है एक बार 15 की speed से cycle चला रहा है और अपने office पर जा रहा है तो उसका office और जहां से भी वो जा रहा है उसके भीस में distance तो same ही रहेगा distance constant है same destination पर जा रहा है तो दो situation है एक बार speed 10 है एक बार speed 15 है और distance constant है तो इसका मतलब speed और time का ratio inverse होएगा speed का ratio 2 is to 3 तो time का ratio होएगा 3 is to 2 clear है यह हमने पढ़ा है last concept lecture के इंदर okay तो दो situation है मैं इन दोनों situation के बीच में फार्ख जानना चाह रहा हूँ कि इनके बीच में क्या फार्ख है कोई चीज देर रखी है इस situation में कितने घंटे लगे Państ G situation में कितने घंटे लगे, दोन्नों में मिला कर कितने घंटे लगे, या दोन्नों के बीच में जो time का है, उसका difference कितना है, कुछ ना कुछ वहाँ पर एक actual जानकारी दे रख्योंगी, जिसको हम ratio से tweet करेंगे, देखो क्या जानकारी दे रख्योंगी, एक case में वो पहुंच रहा तो दो गंटे का फरक है भई साथ, ratio के अंदर एक घंटे का फरक है, actual में दो गंटे का फरक है, एक्चुल चीज़े दो गुना है, दोती ये 6, 6 गंटे लगते हैं उसको यहा पर 2 दुनी 4, यहा पर 4 गंटे लगते हैं Δस्ची के साथ, अगर वो 15 के सपीट से जाए, तो च्यार गंटे लगते हैं पंदरा चोके साथ डिस्टंस कहीं से भी निकाल लो डिस्टंस 60 किलोमेटर आ गया उसके ओफिस का अब ये क्या बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं कि अगर वो बारा बजे पहुंचना चाहिए तो वो पहुंचना चाहिए यहां पर बीच में बारा तो देखो भाई आप दो तरीके से यहां पर काम कर सकते हो उसको 6 गंटे लगे हैं एक बजे पहुंचना है तो एक बजे मेंसे 6 गंटे गटा हो गए तो एक बजे का मतलब होता है 13 बजे 12 बजे के बाद एक बसने 13 मेंसे 6 गए 7 यानिकि वो 7 बजे चला था 7 बजे चलता है उसको 12 बज़े पहुंचना है याने कि 5 गंटे का टाइम लगे या फिर यहां से निकाल सकते हो 11 बज़े वो पहुंचा तो उसको 4 गंटे लगे थे तो 11 में से 4 गंटे दो 7 बज़े चलाता 7 बज़े वो चलता है 12 बज़े उसे पहुंचना है 5 गंटे या फिर एक और तरीक्का क्या है कि जब वो 11 बजे पहुंच रहा है तो उसको 4 गंटे मिलते हैं जरनी 11 बजे पहुंच रहा है तो उसको 4 गंटे लगते हैं 11 से 1 गंटे बाद उसको पहुंचना है यानि कि टोटल उसको 5 गंटे में पहुंचना है अगर पांच गंटे में जरने कवर करानी है मेरे भाई तो 60 किलोमेटर की तो 12 किलोमेटर पर आर की स्पीड चाहिए यही इन्होंने पूछा है कि अगर 12 अब जे पहुचाना है तो स्पीड कितनी होनी चाहिए बारा बज़े पहुचाना है तो बारा की स्पीड होने चीए ठीक अगे बढ़ू अजे टार्था क्वेस्टेन यह करो इसको मेंटली भी कर सकते हैं थोड़ी सी प्रेक्टिस हो जाए तो और उतनी प्रेक्टिस में आपकी तरवाक्य माननूंगा ट्रेन ए टेक्स वन आर मोर देन ट्रेन बी टू ट्रेवल डिस्टनस अफ सेवन ट्वेंटी किलामेटर ट्रेन ए को एक घंटा ज्यादा लगता है ट्रेन बी से ठीक है जी दू टू इंजिन ट्रबल इंजिन में कोई प्रोब्लम आ गई उसके कार्ण स्पीड ओफ ट्रेन भी फाल्स बाई ए थर्ड उसकी स्पीड वन थर्ड कम हो गई ठीक है जी सो इट टेक्स त्री आर्च मोर देन ट्रेन ए टू कम्प्लीट ता सेम जर्नी ठीक है वट इस स्पीड ओफ ट्रेन ए उसने क्या पूछा उसको एक बार भूल जाओ उसने दिया क्या है उस पर फोकस करो उसने यह बताया है कि बी की स्पीड गिर गई ट्रेन भी की स्पीड तो पहले जो ट्रेन भी है वो ए से एक गंटा कम लेती थी यहाँ पर तो वन आर मोर लिखा वो एक के बारे में लिखा है ट्रेन ए एक गंटा जादा लेती थी ट्रेन भी एक गंटा कम लेती थी उससे अब वो तीन गंटे जादा ले रही है ट्रेन भी की स्पीड के बारे में बता दिया कि कितनी गिर गई, कितनी बढ़ गई यहां पर गिरी है, जो भी बताया है उसके time के बारे में कुछ बता रखा है तो मैं यहां पर जिकर करूँगा train B का, मैं train B की बात कर रहा हूँ clear है जी, train B के बारे में लिक रहा हूँ train B की speed कितनी कम होगी जी one third कम होगी, 3 पर 1 कम होगी, यनि 3 से 2 होगी यह दो situation है, यह तो उसकी normal speed है, engine में problem आई तो उसकी speed down होगी, 2 3 से 2 होगी, यह 2 situation है normally 3 की speed पर सलती है, अब 2 की speed पर सलती है, one third कम होगी ठीक है, तो इन दोनों situation की speed का यह ratio है, तो time का क्या ratio होएगा time का ratio होएगा जी 2 is to 3 time के बारे में इनुने कुछ बता रखा है बता रखा है दोनो situation के time के बारे में कुछ बता रखा है पहले train b train a से 1 गंटा कम लेती थी train a ए 1 गंटा ज्यादा लेती थी अब इसकी speed में कुछ change आया तो अब ये 3 गंटे जादा लेती है आप ऐसे माननो कि train A इतने बज़े पहुंचती थी तो पहले वाली ये situation थी पहले वाली ये situation थी कि train A से 1 गंटा पहले पहुंच रही है train B ये गंटा पहले अब ये situation है इसकी speed गिरने के बाद train A से 3 गंटे बाद पहुंच रही है तो इन दोनों situation में कितने गंटे का फरक है मेरे भाई एक तो train A से 1 गंटे पहले पहुंच एक train A से 3 गंटे बाद 4 गंटे का फरक है न उसके time में 4 गंटे का फरक आ गया ratio के according तो एक है actual में 4 है इनकी 4 दुनी 8 आठ आठ आर लग रहे थे उसको पहले चयारती है 12 अब उसको लग रहे हैं 12 गंटे तो ही के भी time को यूज कर लो जिसका आपको यूज करना है पहले उसको 8 गंटे लगते थे अब 12 गंटे अभी इनोंने पूचा कि लोग रहे है इनोंने पूचा है कि train a की कितनी speed है तो उसके लिए क्या निकालना पड़ेगा train a को कितना time लगता है तो दोनों जगे से निकाल सकते है नौर्मली ट्रेन भी को 8 गंटे लगते थे तो ट्रेन भी नौर्मली कितने गंटे पहले या बाद में पहुंचती थी ट्रेन भी एक गंटे पहले पहुंच रहे होती थी यानि कि ट्रेन एक गंटा ज्यादा लगता था बता रख्ये इसने तो अगर ट्रेन भी को 8 गंटे तो ये बारा गंटे में पहुंचने लग गई तो इसको तीन गंटे ज्यादा लगने लगे है प्रेन भी को ए से अगर तीन गंटे ज्यादा लग कर बारा गंटे हैं तो बारा में से तीन गई नो याने की उसको नो गंटे लग रहे हैं नो गंटे उसकी स्पीड आगी नो इसके आगे मैंने लिख दिया है same exactly थाकि थोड़ी सी समझ बने यह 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 भी है इनको बड़ाई मान लो अगर पहले स्पीड चयार थी तो एक कम होगी चयार पर से आज स्पीड 3 होगी तो टाइम का रिश्यो होगा 3 इस टू 4 और इनोंने क्या बता रखा है ट्रेन बी के बारे में कि पहले ट्रेन एको 45 मिनट ज़्यादा लगती थी यहीं कि ट्रेन बी को 45 मिनट कम लगती थी और आज यह 30 मिनट ज़्यादा ले रही है ट्रेन A से एक जमाना था जब नॉर्मल स्पीड पर इंजिन चल रहा था आज तो इंजिन खराब हो चुका है स्पीड कम हो चुकी है कि ट्रेन A जिस वक्त पहुंचती थी उससे 45 मिनट कम लेती थी ट्रेन B की बात करा हूँ आज ट्रेन भी इस से 30 मिनट ज़्यादा ले रही है तो यह जो दोनों सिच्वेशन है इनके बीच में 75 मिनट का फरक है तो ठीक है रेशियो के अकोर्डिंग जो चीज एक है वो एक्चॉल में 75 मिनट है तो 75 into 3 करोगे तो भी बात बन जाएगी 75 into 4 करोगे तो भी मैं into 4 करूँगा क्यों क्योंकि even number easily कर लूँगा 75 का double डेड़ 100, 500 का double 300 तो याने की यहाँ पर 300 मिनट इंजन की स्पीड गिरने के बाद 300 मिनट लग रहे थे उसको इसको 60 से डिवाइड करोगे तो 5 गंटे लग रहे थे उसको इंजन की स्पीड कम होने के बाद इंजन में खराबी के बाद तो खराबी के बाद ये train A से अब ये A के बारे में पुचेगा train A से 30 मिनट जादा लेती थी है तो इसमें से 30 मिनट गटा हो साड़े 4 गंटे साड़े 4 गंटे लेती है train राभी के बाद ये आदा गंट एक्स्टा ले रही थी तो इसमें साद़ा गंटा गटा दो वह आदा गंटा कम ले रही होगी तो ट्रेन एक के अंदर को एक राभी थोड़ी आई है वो तो नॉर्म साड़े 4 गंटा पर आड़ लास्ट क्वेशन जैसा ही है ऐसे और क्वेशन करवाऊं ऐसे सीरीज में नहीं करवाऊंगा आग ये कभी भी आ जाएगा ऐसा क्वेशन दो क्वेशन इकठे करवा दिये आपको पकड़ना है कि वैसा एक्वेशन है ठीक है ये बता हो अब अब डेफिनेटली कर शकते हो इसको एक टरेन अप्रोच इस टरनल अबी इंसाइड दी टरनल इस एक टरनल है यहीं कि एक गुफा है टरनल सुरंग बोलेंगे हिंदी में गुफा तो नहीं ठीक है सुरंग है रुको यार ऐसे माल लेते हैं इसको यहाँ पर एक टरनल है इंसाइड दा टरनल टरनल के दर एक बिल्ली है अगर पूरे डिस्टन्स को मैं आठ यूनिट माननू इसका तो वो तीन यूनिट डिस्टन्स पर है कहां से अगर अगर मेजर करें तो तीन यूनिट की दूरी पर है यहाँ पर है cat, c for billy, यह distance है 5 unit, when the train whistles, the cat runs, तो train ने city मारी, तो cat ने दोड़ना start किया, if the cat moves to the entrance, अब train कहां से आ रही है, यह कब बताएंगे, train approaches a tunnel a, b, इसका मतलब वो यहाँ से आ रही है, इसका मतलब train जो है, वो यहाँ से आ रही है, a, b, अगर वो b, a बोलते तो यहाँ से आ रही होगी, तो train यहाँ पर खड़ी है, यहाँ से ऐसे आएगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो train ने, अब यह मत सोज़ना है कि train a के उपर है नहीं उसने बताया कहा है कि train ए के उपर है train approaches वो approach कर रही है सुरंग की तरफ बढ़ रही है तो कही न कही थोड़ी सी दूर है भी तो ये बोल रहे है कि train ऐसे move कर रहे है तो बिल्ली के पास दो option है या तो इधर भाग के बच जाए ऐसे निकल ले क्योंकि कम distance है जल्दी पहुंच भाएगी लेकिन इधर भाग गएगी तो train यहाँ पर जल्दी पहुंच सेगी बिल्ली के बाद दूसरा option है वहाँ बाग के बच जाए लेकिन वह distance भी ज्यादा है train पकड़ भी सकती है तो देखते है लेन दा train whistles the cat runs तो train कहीं पर थी इसने विसल की सीटी बजाई cat ने दोड़ना स्टार्ट कर दिया हाँ इफ दा cat moves to the entrance of the tunnel अगर यह entrance तो train यहाँ पर enter करेगी अगर यह एक ही तरफ भागती है दा train catches the cat exactly at the entrance exactly entrance पर उसको पकड़ती है train मालो बिल्ली मर गी इफ दा cat moves to the exit b अगर cat इस तरफ भागती है तो train उसको exactly exit पर पकड़ती है exactly b पर दोनों की टक्कर हो जाती है find the ratio of speed of train and the cat cat और train की speed गा ratio बताओ easy question है अगर ठीक नजरिये से देखो हम relation के हिसाबस equations को कर रहेना आप relation देखो एक बात बताओ दो situation है पहली situation क्या है पहली situation है कि train यहाँ से यहाँ तक पहुँची और cat यहाँ से यहाँ तक पहुँची दूसरी situation क्या है cat यहाँ से यहाँ तक पहुँची clear है train यहाँ से चल रही है cat यहाँ से दोनों ऐसे यहाँ पर मिल गई इस situation के अंदर constant क्या है time ये जैसे ही train ने यहाँ से city बजाई cat ने भागना start कर दिया दोनों चल रही है इक त्टी दोनों ने एक time पर भागना start किया जब भी cat ने भागना start किया तो train कही न कही पर थी जहाँ पर उसने city बजाई तो दोनों ने एक time पर भागना start किया तो time constant है इस situation में माल लो cat इधर भागती है तो और यहां से यहां का जो distance है इसको मैं माल लेता हूँ जी x units इसको अगर time constant है तो जो distance का ratio है वो speed का ratio के बराब रहता है यह बात अब मानते हों distance is directly proportional to speed इनकी TA यानिकी cat की speed बटे में train की speed इनकी speed का जो ratio है वही इनके distance का ratio होगा तो cat की speed cat ने distance कितना travel किया तीन unit train ने कितना distance travel किया x unit जो भी इनके distance का ratio हो वही इनकी speed का ratio यहां पर मैंने distance का ratio लिख दिया यहां पर इनकी speed का ratio लिख दिया की speed इस situation में same time के अंदर cat ने 3 unit distance travel कर लिया train next unit distance travel कर लिया अब दूसरी situation देखते हैं जी यहाँ पर दूसरी situation माल लो कि cat ने जब यहाँ से उधर भागना start किया यह गुलाब बिरंग में दूसरी situation है यहाँ से यहाँ cat ने 5 unit distance travel किया उतनी दियर में train ने यहाँ से यहाँ दिसन्स ट्रैवल कर लिया था मेरे भाई train ने यहाँ यहाँ से train चल रहे एक अस तरफ बागरी यहाँ का distance ड्तरे लिया था तो cat ने कितना distance travel गया 5 unit train ने 8 plus X और time to constant at the same time in distance travel हुआ तो इनकी speed का कह रिएशो होएगा जो ही इनके डिश्रिंस का रिश्यो है, तो cat ने कितना डिश्रिंस ट्राइल गया, 5 तो cat की स्पीड को keeping representative करेगा 5, तो train ने कितना distance ट्रैौल किया, train ने कि 8 पुलस X, यह X है कि यहाँ से यहां तक 8 पुलस X, तो मेरे भाई यह भी cat की स्पीड है, यह ही साब से cat और train की कर दे जी हाँ cross multiply कर दे जी हाँ लेकिन मैं बोलूँगा मत करो ऐसे cases कितनी बार हो चुके हैं अपने साथ हम बिना cross multiply की answer निकाल रहे हैं अब भी cross multiply करोगे देखो नीचे तो exact चीजे हैं exact मतलब 5 unit 3 unit 8 unit यह x plus 8 और यह x नीचे वाली चीजों में कितने का फरक है नीचे वाली चीजों में फरक है भाई साब 8 का तो उपर वाली चीजों में 8 का फरक जाता हूं 5 और 3 में कितने फरक है 2 का तो 2 का 4 गुना 8 होता है तो 4 पंजे 20 4 गुना कर दो चीरती है 12 जब हम फरक सेम कर पाते हैं न ऐसे तो हम इनको आपस में एक्वेट कर पा रहे होते हैं देखो X की वारा आगी न 12 प्लस 8 20 होता है तो X की तुरंत वैल्यू आ जाती है ऐसे कैसी इसमें X की वारा आगी इस X की वैल्यू का है 12 अब आपको सर केट और की स्पीड बशाल है था हमें तो यह कैट और की स्पीड का यहां पर अगर एकस की वैल्यू बारा है तो इनका रेश्यो गहता है 3 इस्टू X ता तो 1 इस्टू 4 था यहां पर रखलो 1-4 था भी अमने निकालना थ अगर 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 मारेंज करके दूंगा फिर तो आपको पता चलता ही रहेगा पिर यह समझ आप डवलप नहीं कर पाओगे तो जहाँ पर अरेंज करके देने की जरूत है वहाँ पर अरेंज मिलेंगे जहाँ पर मिक्स की जरूत है वहाँ पर मिक्स मिलेंगे अपनी तरफ से मैं सारा एफ़र्ट मारूंगा P and Q are 27 km away 2 trains with speed of 24 km per hour and 18 km per hour respectively start simultaneously 1-8 start करती है from P and Q and travel in the same direction तो P and Q है इनके बीच में 27 km का गया पर ही है तो 2 train है एक P से चलती है एक Q से चलती है start simultaneously exactly same time पर चलती है एक P से चलती है एक Q से चलती है travel in same direction they meet at a point R beyond Q Q के beyond a point है यानि Q उस direction में चलती है इसने बता दिये Q के बाद एक point है R यहाँ पर मिलती है तो देखो एक train यहाँ से चली एक train यहाँ से चली दोनों कब चली same time पर चली आप बोलोगे जी हाँ same time पर चली यह दोनों चलती रही और यहाँ पर मिल गी तो दोनों ने किसी ने कुछ जर्णी ट्रेवल की किसी ने कुछ जर्णी ट्रेवल की जितनी भी की same time में की अगर time same है time constant है दो situation का तो जो भी speed का ratio वही distance का ratio होएगा speed बता रख किये बता रख किये एक की speed 24 से एक की 18 है तो definitely यहाँ वाली train की speed 24 होगी यहाँ वाले की 18 से रहे से क्यों क्योंकि इसकी speed ज्यादा है तभी तो यह इसको पकड़ पाई इसकी 24 से और इसकी distance का ratio होई 4 is to 3 है हाँ लेकिन यह नहीं कि distance 128 रहा है रेश्यो सेम होता है तो याने कि इस पहले वाली train अगर 4 unit distance travel किया है तो इसने 3 unit किया अगले वाली ने याने कि अगर यह distance 3 unit है यह पूरा अगर यह distance 3 unit है इस train ने यह distance travel किया है एक विंट है उतने टाइम में इस ट्रेन ने 4 विंट ट्रे nerveल किया है तो यह डिस्टन्स चार है ये तीन है ये 4 है तो ये एक यूनिट हो गया ये पूरा अब बोलोगे जी हां एक 3, 4, सारी condition satisfy होगी, अभी भी हमें ratio ही मिला है, कि अगर यह एक unit है, तो यह 3 है, यह 4 है, लेकिन उसने क्या बता रखा था, इस एक unit के value 27 km है, मेरे भाई, अच्छा, तो अब उसने क्या पुछा है, find the distance qr, actual चीजें 27 होना है, तो 3 की value 27 दिया, कैसी, ठीक, clear, करने को इसको हम relative speed से भी कर सकते हैं, तो relative speed से, बढ़ी आवड़ी equation आगे हम करेंगे, अभी यह समझ डवलप करो, ठीक, clear है, अभी मैं यह समझ डवलप करवा रहा हूँ, यह बताओ, यह person covers a certain distance, with certain speed, if he increases his speed by 15 km per hour, भी तो, देखो, English ठीक तरीके से लिखे होना भोग जरूर है, इसके बाद full stop आएगा, और उसके बाद, full stop के बाद ही अगला sentence है, और यहाँ पर comma आएगा, if, किसी certain distance को, वो certain speed से cover करता है, इसके बाद, बात कतम होगी, हिंदी में ठीक लिखा है, if he increases his speed by 15 km per hour, then he will be 16 minutes early, अगर वो अपनी speed को 15 km per hour बढ़ा लेता है, तो 16 minutes पहले पहुंसता है, ठीक है, by how much time he will be late, if he reduces his speed by 12 km per hour, वो कितनी time से late हो जाएगा, अगर अपनी speed को 12 km per hour कम कर ले तो, if his initial speed is 60 km per hour, अगर उसकी initial speed 60 km per hour है, तो हमें यह चाहिए थी, तभी तो हम दो situation को compare कर पाएंगे, तो उसकी normal speed 60 km per hour है, उसने बढ़ा कर कितनी कर ली थी, उसने 15 km की speed बढ़ा ली थी, तो याने की 75 km कर दी थी, तो वो क्या कर लेता है, तो 16 minutes पहले पहुंचता है, तो ठीक है, वो normally 60 km की speed से चलता है, उसने 75 की कर ली, तो distance तो same ही चल रहा है, तो speed का ratio है, 4 is to 5, 15, 4, 60, 15, 5, 75, तो time का ratio होएगा, 5 is to 4, okay, इनके बीच में ratio में एक का gap है, actual में 16 minutes का gap है, तो 16, 85, यहाँ पर लग रही है, 80 minutes, यहाँ पर 64 minutes, ठीक, किसी भी एक को use कर लेंगे, ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, आपर, मैं एक बार देख लो, distance निकालने की जरूद भी है की नहीं, यह बोल रहे हैं कि अगर वो 12 km, उसकी speed को घटा लेगा, तो he will be, तो वो कितना late होएगा, ऐसे तो हम distance, distance निकाल सकते हैं, और वो कर शकते हैं, चलो, यही कर लेते हैं, यह उसकी normal speed है, यह उसकी changed speed है, जो उसने change की थी, तो normally उसको 80 minute लगते हैं, यह ना ची, normally उसको 80 minute लगते हैं, तो उसका distance कितना हो जाएगा, distance हो जाएगा, speed into time, 60 into 80, मेरी बात को आप द्यान से सुनिएगा, करने को मैं यहां बटे में 60 भी कर सकता हूँ, 80 बटे साथ, इसको hours में, यह kilometer पर hour में, यह hour में, लेकिन मुझे minute में answer चाहिए है, तो मैं इसको minute में रख रहा हूँ, total distance, यह थोड़ा सा गलत है, यह mathematics लिए गलत है, कर रखे कि minute में उत्तर रखा है, गलत कर रखा है, लेकिन मैं speed से divide करना चाहरा हूँ, और उस speed की unit kilometer पर hour में ही है, तो kilometer पर hour से kilometer पर hour कट जाएगी, तो time minute में ही बत जाएगा, तो यह जुगाड में आपको बता रहा हूँ, अगर 48 की speed से उसको चलना है, अब time minute में आएगा, कि वो कितनी minute में पहुचेगी, तो पूच रहा है कितनी minute लेट होगी, तो normally उसको 80 minute लगती है, अगर 48 की speed से जाएगी तो, यह परसन जाएगा तो, उसको 100 minute लगेंगे, तो 20 minute लेट हो रहा है normal से, 20 minute लेट हो रहा है, clear, ठीक, समझ में आगई बार, यहां से हमें distance पता चल लगया, और यह पता चल लगया कि normally कितनी देर में उसको जाना है, ठीक है, और 48 की speed करेगा, तो कितनी देर में जाएगा, पता लगया कितना लेट हो, ठीक है, यहां पर आपको यह जुगाड पसंद ना आया हो, सिरफ minute में करने का, समझ में ना आया हो, समझ ना पाया हो, तो भाई, गंटों में कनोट करके कर पाऊगे, पते में 60 है, आर्स में टाइम आएगा, गुणा में 60 करोगे, minutes में आजाए, ठीक, clear, समझ में आगई बात, देरे-देरे कई बाते मैं आपको सिखा दूगा, A takes 8 hours more than the time taken by B to cover a distance of 160 km, A को 8 गंटे जादा लगते हैं, ठीक है, if A double C speed, अगर A अपनी speed को double कर ले, he will take 3 hours more, उसने A के बारे में बताया है, A अपनी speed को इतना कर ले, तो A को इतना time लगेगा, तो हम A को लिख पाएंगे, A के बारे में speed और time की information दिया है, इस टाइप के question किया है ना, वो train वाले, engine में trouble वाले, दो-तिन question पहले हैं, उसी type का है, A ने अपनी speed को कितना कर लिया, A double C speed, पहले के comparison में speed को double कर लिया, speed का ratio 1 is to 2 है, तो time का ratio क्या हो जाएगा, 2 is to 1 हो से, अब इसका time देखते हैं क्या हो रहा है, A को 8 गंटे जादा लगते हैं, B से, ऐसा बोल रहे हैं, A को B से 8 गंटे जादा लगते हैं, लेकिन A ने अपनी speed double की, अब उसको 3 गंटे जादा लगते हैं, speed double करने पर उसको 3 गंटे जादा लगते हैं, इन दोनों सीच्वेशन में कितने घंटे का फरक है आप बोलोगे फाँच गंटे का फरक है यहाँआँप 8 तो इन दोनों सीच्वेशन में 5घंटे का फरक है उसने स्पीड का रेश्यो 1 हिष्यो 2 किया तो दूने इंदस आर उसको नॉर्मली 10 गंटे लगते थे जब उसने अपनी स्पीड को डबल कर दिया यहां पर तो पांच एकम पांच उसको पांच गंटे लगने लगे देखो स्पीड डबल करेगा तो टाइम तो अधर लगे रही ना ठीक अब यह क्या बोल रहे हैं दा स्पी निकाल रहा हूँ पहले आठ गंटे ज्यादा लगते थे एको और एको पहले टाइम लगता था दस गंटे तो इसका ममलब बी को देखो एको आठ गंटे ज्यादा लग रहे हैं तो बी का टाइम इसमें से आठ गटाने पर आएगा दो गंटे दो गंटे लगते थे उसको ए 80 km पघए यहां से निकाल लो, बाद में a को 3 गंटे ज़्यादा लगने लगए, एक अपाँ गंटे लगने लगने बाद में फिर भी तीन गंटे ज्यादा लग रहे हैं, तो 5 में से 3 गए, दो 160 km कवर करने में 20 को 2 गंटे लग होरे हैं तो 80 की स्पीड है वही अभी इस understanding को strong करने के लिए यहां पर questions को इकठे ले रहा हूँ मुझे पता है बच्चों को कहाँ पर problem होती है कहाँ पर नहीं कि करो एक बात करो A takes two hours 30 minutes more than B to walk 40 km A double C speed A ने अपनी speed को double कर लिया तो A के बारे में उसने पता है speed or time का A ने अपनी speed को double कर दिया speed का ratio 1 is to 2 तो time का ratio 2 is to 1 पहले एको कितना time लग रहा था पहले एको लग रहा था डाही गंटे अब मैं यहां पर diagram नहीं बनाऊंगा वैसे ही समझ जाओ एक equation कर चुके हैं पहले एको डाही गंटे ज्यादा लगते थे हैं किसी time से डाही गंटे ज्यादा लग रहे हैं अब उसको एक गंटा कम लग रहा है उसी time से उसी बन्दे से बोल सकते हैं एक गंटा कम लग रहा है पहले डाय गंटे ज़्यादा लगते थे तो 30.4 गंटे आ पाँ गया उसमें अपनी स्पीड gucken की तो इक है साधे 3गंटे आ पाइं développ हमारे रेशो के अपोर्डिंग तो एक है एक्चूल में साधे 3 गंटे हैं एक्चूल चिजे 3.3 मुना है तो 3.3 इंटू तो 7 आर्श 3.5 आर्श कहीं से भी निकाल लो नॉर्मली जब उसने अपनी स्पीड को डबल नहीं किया था तो उसको 7 गंटे लग रहे थे तो उसका टाइम आ जाएगा तो इसमें 4.5 आर्श तो दूसरे बंदे को 4.5 आर्श लग रहे हैं इस्टंस कितना ट्रेवल कर रहे हैं यहाँ पर कितने डिट्शंस की बात और यह हमेशा 40 किलोमेटर की को B को 40 km में 4.5 आर्ष लग रहे हैं, 4.5 का मतलब होता है 9 by 2, उसकी स्पीड कितनी है, 80 by 9 km पर आर, क्या इतनी गंदी स्पीड आई है क्या, इसा मैंने question नहीं पड़ा, ओहो, what is the average time taken by A and B to, sorry मैंने question नहीं पड़ा, मैं भावनाओ में बहा गया था, चलो, आपको नहीं बहा ना है, what is the average time taken by A and B to walk a 40 km distance, A और B को average time कितना लगता है, A और, मलब total 40 km distance walk करने में, average time यानि कि उसको कितना लगा, उसको कितना लगा, this plus this by 2, तो A को कितना time लगता भी है, 40 km में 7 गंटे, और B को कितना लगता है, 4.5 आर्ष, इन दोनों का average बताना है, तो 7 और 4, 11.5 आर्ष, पटे में 2, ठीक है, और गंटे और मिनट में बताना है, तो easily बता देंगे, 11 गंटे का आद्दा होएगा, 5 गंटे, 30 मिनट, और आद्दे गंटे का मतलब होता है, 30 मिनट, 30 मिनट का आद्दा होगा, 15 मिनट, 5 गंटे 45 मिनट है, average आ रहा है, ठीक है clear, clear, समझ में आगई बात, exactly same question, वीडियो पॉस करके करो, मैं directly बताना, start करता हूँ, मोहन takes 2 hours more than किस और, 2 hours 63 किलोमेटर, मोहन को 2 गंटे ज़्यादा लग रहे हैं, अगर मोहन अपनी स्पीड को 50 परसेंट बढ़ा ले, और कि अगर मोहन अपनी स्पीड को 2 से 3 कर दे, दोनों सिच्वेशन में स्पीड का रिषयो 2 इस्टू 3 है, तो टाइम का रिषयो 3 इस्ट अब एक घंटा कम लग रहा है, तो टोटल 3 गंटे का फरक क्रियेट हो गया, कहां 2 गंटे ज्यादा लेता था, कहां 1 गंटे कम ले रहे, 3 गंटे का फरक हो गया, ठीक है, रिषयो में तो एक का फरक है, असली में 3 का फरक है, तो actual चीजे तीन गुना है जी, 3 तीन, 9 गंटे लगते थे पहले इसको जब तक speed नहीं बढ़ाई थी और तीन दूनी 6 गंटे लगते हैं आज ठीक है इसकी बात चल रही है if Mohan increases his speed हमने Mohan की speed का impact देखा उसके time पर how much time does किस और take to walk 63 km किस और को कितना time लगेगा 63 km चलने में तो किस और की speed चीए और कैसी है अभी देख लेते हैं तो भाई Mohan को normally 9 गंटे लगते थे पहले और ये कितने गंटे ज़्यादा लेता था ये 2 गंटे ज़्यादा लेता था तो यानि कि उस बंदे को इससे 2 गंटे कम 7 गंटे लगते थे और distance कितना है 63 63 km चलने में उसको 7 गंटे लगते थे यही पूछ रहे हैं कुछ निकाला ही नहीं है हाँ यह हो सकता था कि यहाँ पर distance बदल देते तो speed निकाल के फिर divide करते हैं clear है सारे question exam में पूछे गए हैं यह करो let me drink water अब्धा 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 आपने किया होगा यह situation है two persons P and Q start walking simultaneously from A towards B यह A है यह B है P B A से B की तरफ जा रहा है और Q B A से B की तरफ रहा है और Q B A से B की तरफ रहा है सही मामला है distance between A and B is 100 km A और B के बीच में distance वो 100 km है speed बता दी P की Q की तरफ रीचिंग और इन्होंने इकठा start किया है same time पर start कर रहे है इसका मतलब time same रहेगा दोनों की जरुनी का यह जितना भी distance cover कर लेंगे आपको यहां से idea आगया कि time constant है तर time same ले रहे हैं तो जो भी speed का ratio है वही distance का ratio होएगा जो भी distance का ratio हो वही speed का ratio है अभी मने question नहीं पड़ा देखते हैं आफ्टर रीचिंग at b person q returns दोनों इकठे चले थे तो b पर पहुंचने के बाद q यहां से जा रहा था वै q जो है वह यहां से जा रहा था बी पर पहुंचने के बाद वह उल्टा मुड़ गया तो गया क्योंकि speed तेज है पहले ही चला जाएगा क्योंकि speed तेज है q returns immediately towards a and on the way person q meets p p यहां से चला था यह कही ना कहीं यहां पर मिले है point पर मिले on the way person q at a distance of x kilometer from b b से x kilometer दूर मिले है b से x kilometer पिर अब बोलोगे जी हां होती बढ़िया तो find the value of x बताओ बहुत ही प्यारा question तो time same है मैंने बताया दोनों इकठे चले हैं जी हां दोनों इकठे चले हैं यह तेज चला और दोनों ने same time में इसने इतनी दूरी तैकी इसने इतनी दूरी तैकर ली तो speed के directly proportional होगा distance time constant है तो इसकी ज्यादा speed हो ज्यादा distance travel कर लेगा speed यह distance के बारे में कुछ बता रखा है distance के बारे में तो पूज रखा तो speed के बारे में बता होगा तो पी और क्यूंकि speed का ratio क्या है 20 और चोवन यह तो actual speed है तो speed का ratio क्या है जी अगर आप काटोगे तो 2 से 13 27 तेरा और 27 तो distance का ratio भी यह होगा 13 इस टो 27 अगर पी ने 13 unit distance travel किया है तो 27 unit ऐसे जाना और आना तो यहां पर एक बात ध्यान से देखेगा यहां से से बी तक जाना और वापिस आना इसने इतना distance travel किया और यह बाक्की का a ने travel किया अगर इन दोनों को मैं जोड़ दू तो actual में हो क्या रहा है a से b का distance दो बार count हो जा रहा है तो q यहां से गया और वापिस आ गया और a यहां से यहां तक गया दोनों को जोड़ देते हैं तो a से b के distance का double आएगा तो 27 और 13 कितना बना दोनों 40 27 प्लस 13 40 40 divided by 2 20 यह पूरा distance 20 है यह कितना हो गया यह 7 unit यह 13 unit यह 7 unit 20 तो देखो क्यों ने क्या किया पूरा 20 unit distance travel किया और 7 और गया 27 अब यह बॉल रहे हैं इस x की value बताओ इस 7 unit की value बताओ तो 13 और 7 पूरा distance 20 है 20 unit की value examiner ने बता रहा है 20 unit की value examiner ने बता रहा है यह तो 20 की जगे क्या है सो 20 पंजे सो 7 की जगे साथ पंजे 35 अंसरी सो clear है ठीक है कर लोगा ना कैसे है इस equation को एक रोज बताओ जी steer क्षचेश अंसरी ऑन स्टेशनार क्या की actually huh5 अंसरी से जीeralis कि गर्सनार काता थी घापड़ाआ है और स्टेशनार क्या की जगे पिर रहा हैं उर्लिया 2 बताओ झाए यह station A है, यह station B है, दोनों के बीच का distance हमें पता है, जी हाँ, डैफिनेटली पता है, गनेटी नाइन किलामेटर है, एन आर लेटर, तो यहां से एक बस चली थी, यहां से एक बस चली थी, कार भी यहीं से चल रही है, तो जो कार है, वो कब चली, वो एक गंटे बाद चली है, और पहुंच कब गई, वो अध्य गंटे पहले पहुंच गई, अध्य गंटे पहले पहुंच गई, तो कार जो हो, वो चले लेट थी पहुंच पहले गई तो ताइम तो दोनों का सेम है नहीं यहां पर क्या से मैं डिस्टन पढ़ टाइम रोटाइम कुछ निच्छ तो सेम हो गाता की रिलस्टन तुरनों की बिस जाही है तो है तो दोनों की वह स्पेड भी सेम नहीं है स्पेड का रिश्यों बता दिया है स्पेड रिरेश्चान उस्पीड का रिए सूर्च होती है उसने आट रिहाइट का बता बस 3 to 2 है तो car की 3 है तो बस की 2 है ऐसे बता है तो time का ratio क्या हो जाएगा 3 to 2 ऐसे मत सोचना मैंने उल्टा लिख दिया मैंने बस बाद में car लिखा उसने पहले car बता है तो time का ratio 3 to 2 है और उसने time के बारे में कोई ना कोई relation बताई होईगी देखो कार ने एक गंटे बाद जरनी स्टार्ट की और अध्य गंटे पहले खतम कर दी तो ओवरोल डेड़ गंटे कम लिये उसने तो एक गंटे बाद स्टार्ट की पहले ये एक गंटा लेट से लिए और उपर से आध्य गंटे पहले खतम कर दी गंटे कम लिये रेशियो के इंदर जो चीज एक है, कार ने एक उनिट कम लिया, वो एक्चुल में डेड़ गंटा है, तो इस डेड़ गंटे से multiply करो, 1.5 इंटू 3, 4.5 आर्श, बस ले रिये 4.5 आर्श और कार ले रिये 3 आर्श, एक्चुल में, पुचा क्या, find the speed of the bus, bus की speed बताओ, तो भाई, distance 189 किलोमेटर बता दिया, 189 किलोमेटर को, कोई चीज, इतने गंटे में ट्राइवल कर दिया, तो speed बता दोगे न, 4.5 is 9 by 2, बतादो फिर, 30 किलोमेटर पार, MTS में पुचा गया एक question है, कोई भी exam हो, अगर हमसे relevant exam है, तो वहाँ के top questions आपके लिए समाट के रखते हैं, वहाँ के best questions हो हमारे लिए, best का मदलब difficult नहीं होता, तो हमारे लिए करने बेस्ट है, यानि कि सारे difficult भी उठा लिए, सारे moderate भी, सारे easy भी, 4 boys, A, B, C, D, are standing at four corners of his square track, तो च्यार बंदे हैं, A, B, C, D उनके नाम है, कैसे नाम रख देते हैं, वो च्यार पर खड़े हैं, किसी square के, A यहाँ पर खड़ा है, B यहाँ पर, C यहाँ पर, यहाँ पर, they started running along the track, यह track के long run करने लगे, square की track है, यहाँ एसे, A ऐसे run करेगा, B ऐसे run करेगा, ठीक, in clockwise direction, clockwise direction, clockwise गड़ी की सुह यहाँ ऐसे चलती है, तो ऐसे run करना है, कित दा speeds in this ratio, इनकी speeds का ratio बता दिया, आप बोलगा जी हाँ सारे, speed का ratio बता दिया, A, B, C, D, by the time, B completes one round, to reach the same corner, as he was before, जब तक, B एक round complete करता है, यहाँ से, पूरा भाग के, B यहाँ पर आ जाता है, सारो, सारी कठे बागे थे, A, यहाँ से, B, यहाँ से, C, यहाँ से, D, यहाँ, जब तक, B एक round complete करता है, how many of the remaining three, reach the same corner, where they were standing before, बचे में से, कितने बंदे हैं, जो exactly उसी जगह पर पहुंच गए, जहाँ पर वो पहले खड़े थे, पैसे तरह directly दिखी रहा है, कि यह यह एक पहुंच आ है, exactly उस जगह पर, कोई नहीं ठीक है, तो देखो, यह A की speed है, यह B की speed है, यह C की speed है, यह D की speed, फिर है, B की speed अगर दो unit है, exactly उसी जगह पर पहुंच नहीं है, exactly, जै फिर उसी बेसे बताता हूं, मैं इस बेसे रहने दूँ, जैसे तो मुझे directly दिख रहा है, यह 2 का double है, यह 2 round मार गे उसी जगह पर आ गया, जैसे होगा, D इस था, answer A की बंदा पुचा है, बाक्य तो इसके fraction में नहीं है, मैं दूसरे त्रिके से बताता हूं, जैको, अगर माल लो A को exactly इसी जगह पर आना है, तो इसको इतना ही distance travel करना पड़ेगा, exactly उतना ही, पूरा एक round, B को इसी जगह पराना है, तो B को exactly इतना ही distance travel करना पड़ेगा, C को इसी जगह पराना है, तो खलब square के चारो तरफ भागना पड़ेगा, सब B को, ठीक, फिर है, यहाँ पर इन्होंने speed का ratio बता दिया, मैं distance को constant ना मानके, time को constant, क्ये कर लेता हूँ, चलो, मैं दूसरे वे से सोच ज़रा था, चलो, फिर शे बताता हूँ, A यहाँ से बागा है, B यहाँ से बागा है, C यहाँ से बागा है, D यहाँ से बागा है, ठीक है, इनकी speed का क्या ratio है, इनकी speed का ratio है, 1, 2, 3, 4, सारे इकठे वाग्य हैं टाइम सबका से में सेम ठाइम लिया है तो distance का क्या ratio होएगा तो distance का ratio भी ही हो जाएगा मैंने क्या मान लिया कि B exactly उसी जगह पर पहुंच गया B exactly उसी जगह पर पहुंच गया मैंने square की side को मान लिया 1 unit आप बोलोगे जी हाँ sir वन उनिट तो b ने कितना distance travel कर लिया तो b ने 4 unit distance travel कर लिया ये तो इनके distance का ratio है अगर b ने 4 unit distance travel कर लिया तो a ने 2 unit कर लिया होगा C ने 6 unit कर लिया होएगा D ने 8 unit कर लिया होएगा तो B ने 6 unit distance travel किया और वहीं पर आ गया यह बोल रहे हैं इसी वक्त जब B यहाँ पर है तो इसी वक्त कितने बंदे हैं जो exactly उसी जगह पर है जहां से उन्होंने race start की थी तो यही होएगा 8 unit वाला क्यों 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 क्य इक लेकिन एक राउंड पूरा नहीं मार रहा है दो ही साइड तक भागां और यसी ने दिमाग में चल रहा था कि कितने रुख तो नहीं गए है अगर एक्जामिनर ये पूछे अगर रेस ही इतनी है कि एक्जेक लिए उसी जगे पर आना है तो ये सी और टो रुक जाएंगे ये भागते थोड़ी रहेंगे तो से उस केस में क्या होगा दो बंदे और होएंगे जो अपने परकों से लेकिन मारो रेस इतनी नहीं है इनको लगातार भागते रहना है उस वक्त ये ओर ये तो इस ौहरेंगे नहीं ड ये उस ओरनर पर हो करना चारा है यह बंदा जिसने बताई है यह प्रिविश एर क्वेशन ही यह एज़स्ट कंसेप्ट के लिए लिए क्यां सिरिस ओप्षिन ठीक है ठीक है यह बतावागा तू फ्रेंड्स एंड बी अर स्टेंडिंग एट वन कॉर्नर यह ऐसा क्यों इसके अंदर एक और पाइथागरोस थोरम जो होता है उसकी भी नीड पड़ेगी तो मैं यह आजियूम कर लूँगा आपको पाइथागरोस आता है अगर अभी नहीं भी आता होएगा तो बाद में आप सिख हो गई होती बेसिक थे और हम आपने स्कूल में भी सिख भूएगा तू फ्रेंड्स एंड बी यह बोल रहे हैं कि दो फ्रेंड हैं और भी यह किसी है कोने पर खड़े हैं रेक्टेंगूलर ग्राउंड के जब तक ए जो है वो उसकी दो साइड्स पर भाग के यहां तक जाता है उतनी देर में बी जो है वो उसके डाइगनल के अलोंग भाग लेता है तो टाइम सेम है दोनों बंदे सेम टाइम में कुछ डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं जितने टाइम में यह इस डिस्टेंस को ट्रैवल करता है उतने टाइम में बी है यह इस डिस्टेंस को ट्रैवल करता है अगर टाइम कॉंस्टेंट है सेम टाइम के अंदर distance travel कर रहे है तो time के लावा बच क्या गए distance और speed तो distance और speed directly proportional है जो भी इनकी speed का ratio वही distance का ratio है जो distance का ratio वही speed का ratio अभी देखते हैं A is 40% faster than B A जो हो B से 40% faster है यानि कि B की speed 5 है तो A की speed 7 40% faster ये 100 है तो 140 speed का ratio तो यही के distance का ratio होएगा A ने अगर 7 unit distance travel किया है तो B ने 5 unit यानि कि B के distance इस diagonal को अगर मैं 5 unit माल लूँ तो ये सारा जो ही है 7 unit होएगा clear है find the ratio of length and breadth of the rectangular ground rectangular ground की length और breadth का ratio बताओ तो अगर ये 5 unit है तो ये पूरा 7 unit है तो यहाँ पर दो तरिक्के हैं इसको मैं A माल लूँ तो ये पूरा 7 है इन दोनों का sum तो ये हो गया 7 minus A अप पाइथागरस theorem लगा लो पाइथागरस theorem क्या होता है इसका square प्लस इसका square is equal to इसका square लेकिन मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि आप ऐसे करो मैं ऐसे करने के लिए नहीं बोलूँगा उसने क्या बोला है उसने बोला है कि ratio तो मैं ratio को use करूंगा कि 3 is to 2 ratio इन दोनों की लंबाई का sum क्या है इन दोनों की लंबाई का sum है 7 तो 7 को 3 is to 2 ratio में तोड़ेंगे हम वैसे एक हिसाब से 3 is to 2 बाट मैं नहीं तोड़ूंगा इस option को 7 को 3 is to 2 ratio में तोड़ना असान है कि अभी नहीं तोड़ेंगे यह नहीं कि यह answer नहीं है अभी तोड़ेंगे नहीं को वह चीज़ पता चलेगी plane geometry करोगे बहुत ही easy question हो जाए ठीक है clear है जी समझ में आगई बात यह बताओ कुछ question मैंने यहाँ पर plane geometry की understanding के डाले हैं क्योंकि वह mix कर देता है equations को और ऐसे equation plane geometry में भी आपको एक आदे मिल जाएंगे time and distance के साथ mix कोई दिक्कत नहीं है अभी plane geometry नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं है तिरफ normally समझ लो जैसे समझते हो tension नहीं लेनी ठीक है जोगिंग पार्क आप सिरफ idea को समझो कि idea को मैं कैसे implement कर रहा हूं बस plane geometry नहीं किया तो जोगिंग पार्क has a circular track and a square track and a square track enclosing the circle एक जोगिंग पार्क के अंदर एक तो circular track है यह मैंने diagram बना रखा है क्या नहीं बना रखा है एक तो circular track है और एक square track है जो कि circular track को enclose कर रही है इसको exactly ऐसे बंद कर रही है ठीक the edges of the square are tangential to the circle जो square की side है जो edges है वो इसके tangential है इसको tangent की तरह इसपर्स कर रही है यह plane geometry का concept है सोटास basic two friends a and b a and b start jogging simultaneously from the point where the circular track touches the side of the square track दो friend है a और b वो उस जगे से jogging स्टार्ट करते हैं इन च्यारों में से किसी भी एक जगे से जहां पर circle square को touch कर रहा है ठीक है ओके and complete a lap in the same time और same time में एक lap को complete कर रहे है अच्छा जी same time ले रहे हैं distance trial करने है यही पर हमें पता चल जाए कि हम कौन से चीज़ लगाएंगे तीन ही तो चीज़ है distance speed time time को same बता दिया अच्छा time constant same time ले रहे हैं यानि कि speed का जो ratio होएगा वही distance का ratio होएगा तो speed का ratio देके distance पूछ लेगा यह distance देके speed पूछ लेगा तो distance का जो ratio होएगा वही speed का वेगा उस बात ही नहीं इन questions के इंदर a jogs along the square track तो a जो है वो square के along jog करता है यह से और जो बच गया भी वो circular track के along ऐसे run करता है ठीक कैसे what is the ratio of speed इनकी speed का ratio पूछ लिया तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि same time ले रहे हैं इस पूरे lap को cover करने में इस पूरे यह इस distance को cover कर रहा है यह इस distance को cover कर रहा है same time ले रहे हैं अगर time constant है तो जो भी distance का ratio है वही speed का ratio होएगा तो मैं distance का ratio निकालना चाहरा हूँ तो मैं actual distance नहीं निकालना चाह रहा है मैं तो ratio निकालना चाह रहा हूँ अगर आप ratio निकालना चाह रहे हो तो आप क्या करो इसके radius को सिरफ एक unit माल लो क्या फरक है इसके radius को एक unit माल लो तो B जो है वो कितना distance travel कर रहा है ये circle के चारों तरफ जा रहा है तो circle का circumference परीमाप परीधी कितनी होती है 2 pi r sorry b जो है तो ये जा रहा है 2 into pi into 1 और a जो है ये square के चारों तरफ जा रहा है अगर यहां से यहां तक का distance a है तो यहां से यहां तक का distance a होगा तो square की side आ गई 2 unit तो 2 into 4 ये 8 unit distance जा रहा है a तो इनके distance का ratio सिर्फ ratio चीए अगर ये 2 pi distance जा रहा है तो ये 8 जा रहा है तो ratio क्या है ratio आ गया pi is to 4 और जो भी इनके distance का ratio वही इनकी speed का ratio है इसने speed का ratio पूछ ले तो वही pi is to 4 पहले किस की पुछे है a या b की what is the ratio of speed of a is to b पहले a की पुछे तो 4 is to pi is the answer clear है कितना आसान question है आगे बड़े during his morning walk atul walks for 45 minutes at a speed of 8 km per hour and takes 15 rounds of a park तो इस question को मैं आपको दो तरिक के से करवा हूँगा basically पहले बिल्कुल basic तरिक का बता देता हूँ morning walk के दो रान atul जो है वो 45 minutes तक जोड़ता है इस speed से तो ठीक है 8 km की speed से speed बता दी आप बोलोगे जी हाँ time बता दिया speed into time क्या हुता है distance तो मुझे distance मिला की नहीं मिला आप बोलोगे सर मिला मिला की नहीं मिला 8 into 3 बटे 4 speed into time तो उसने कितना distance travel किया ये मिल गया जब उसने ये distance travel किया तो उसने 15 round मार दिये थे हैं अच्छा 15 round पारक के तो 15 round मारने से इतना distance बनता है तो एक round का कितना distance होगा 15 से divide कर दिया मैंने ये मुझे मिल गया कि एक round कितना लंबा है अब एक दूसरा बंदा है स्पीड बताओ, डिस्टन्स है, टाइम है तो स्पीड क्या होगा, डिस्टन्स बती टाइम लेकिन यह टाइम जो है, यह भाई साब आर्ष में आशी है हमें किलामेटर पर आर और डिस्टन्स भी मैं किलामेटर में लिख रहाँ, तो चालिस मिनिट मतलब 40.60 2.3 तो 2.3 बस यह आ गया आपका उत्तर एक fraction solve करती है clear बस इसी fraction को लिखने का एक easy trick का बताओंगा दूसरे method पर 8, 4 दुनी 8, 3 और 10 30 होता है 15 दुनी 30, 3 दुनी 6, 6 की speed है ऐसे करके अब दूसरा trick का देख लो मैंने आपको ratio and proportion के अंदर variation करवाया था कि चीज़े directly vary कर रही है inversely vary कर रही है तो time speed and distance का formula क्या है time speed and distance का formula है यह distance is equal to speed into time अगर कभी भी किसी भी equation के अंदर आपको 2 situation मिले तो आप इनकी variation का formula निकाल सकते हो तीनों को एक तरफ ले आओ या तो इन दोनों को इदर नीचे ले आओ या इसको उधर ले जाओ कोई फरक नहीं पड़ता जी कोई फरक नहीं पड़ता चाहे तो यह चीज़ यूज़ कर लो distance को मैं उधर ले गया यह इनको इदर यूज़ कर लो sir इनको मैं कैसे यूज़ करूँगा मेरे भाई मेरे दोस्त दो situation होंगी उनके अंदर क्या करेगा आप ऐसे यूज़ करोगे जैसे variation आपको याद नहीं है क्या variation के question करवाए थे याद नहीं क्या दो situation होएंगी 3 value इदर की बता देगा 2 value इदर की बता देगा 1 value पूछ लेगा कोई भी बता सकता है कोई भी पूछ सकता है तो आपको ये formula रटना है नहीं आपको सिरफ ये याद रखना है ये यहीं से variation का आ जाएगा ठीक है तो देखो उसने क्या बताई अब देखो हम क्या करते है तो उसने time बताय की नहीं बताया मैं इसको यूज कर रहा हूँ अब यहाँ पर टाइम को आर्श में कनोट करना जरूरी नहीं है क्यों नहीं है सर अगर दूसरी तरफ भी मिनट्स में दे रखा है तो दोनों जगे टाइम सेम यूनिट में होना जिए वस हम दो सिच्वेशन को कंपेर करेंगे ना यहाँ पर ट कितना है दूसरी जगे उसने 40 मिनट में दे रखा तो मकन वर्टी नहीं करूंगा 45 मिनट और क्या बतार का टाइम दे दिया स्पीड दे रख आठ और डिस्टेंस दे रख रख आजी 15 राउंड आप बोलोगे से रहे तो डिस्टेंस नहीं है उसने कितना डिस्टेंस राउंड मारे तो दूसरी जगे भी राउंड की फोर में दा रखा होगा है राउंड की फोर में पूच रखा होगा या अब राउंड की form में निकाल सकते यह के नहीं दोनों तरफ चीजह सेम फोर्मेक में हनी DRU स्पीड टाइम और डिस्टन G दूसरी जगया सेकर takes 10 rounds तो शेखर मार रहा है जी 10 round और 40 minute speed नहीं बता रहा है speed पूच रहा है वस solve करो speed आई पड़ी है वही B आएगा clear है समझ में आगई बात आगे बढ़ू इसी formula की तोड़ी practice करें दोनों तरिके से करेंगे इस type equations को यह आया हुआ question है इसे फिसला जो कराया था यह देखो अमित टेक्स 20 minutes to drive from his home to his office how much time Sumit takes to drive from his home to office if his speed is twice that of Amit and the distance between Amit's home and office is 25% less than the distance between Sumit's home and office इसको एक और मज़े दात्रिक का मेरे दिमाग में आया जो मैं आपको पहले करवा चुका हूँ इसने क्या पूचा है कि कितना time Sumit को कितना time लगे का ठीक है तो मैं Sumit का time निकाल रहा हूँ ठीक तो time क्या होता है time होता है distance upon speed तो मैं यह देखना चाह रहा हूँ जान से मिली बात कुस्वन लीजिए का Sumit को time लगेगा वो कितने गुणा है किसका अमित को जो time लगेगा उसका कितने गुणा है आप बोलोगे सर आप directly कैसे निकाल लोगे कितने गुणा है उस बाई साब ने यह बता रखा कि distance इतने गुणा है speed इतने गुणा है उसने खुद ही बता है तो अगर मुझे पता लग गया distance इतने गुणा है speed इतने गुणा है इन दोनों को ऐसे डिवाइड गुणा तो पता लग जाएगा टाइम कितने गुणा है उसने गुणा में चीज़े बता रखें तो गुणा में आ जाती है रेशियो में बता रखें तो रेशियो में आ जाती है यह चीज़ हम पहले कर चुके है जानो तो ठीक तो बता दी दो गुणा है और डिस्टन्स भी देख लेंगे कितने गुणा है तो ओर ब्रॉल जो भी वैल्यू आ जाएगी पता लग जाएगा टाइम कितने गुणा है तो डबल है हमिट का कंपेरिजन में और इस्टेंस हाँ 257 पॉरचेंट परचेंट ने मपह्रां करना है है कि तो डॉटल दिस्टेंस तीन नुपटे 4 गुन है उसके प्रेजन में तो डिस्टेंस फोचेंच 3 बटे 4 गुन है तो स्पीर वह साँ अब तीन बते आठ गुना होएगा जोरी टाइम जो है इन बते आठ गुना लगेगा इसको इसको अगर 20 मिनट लगे ना तो इसको तीन बते आठ कुना देता हूँ इसको 20 minute लग रही है ठीक है तो मुझे क्या निकालना पड़ेगा मुझे distance निकालना पड़ेगा आप भूलगे सर डिस्टेंस तो निकाल लें लेकिन उसकी speed नहीं दे रखी अमित का time तो दे दिया distance कैसे निकलेगा time into speed speed दे नहीं रखी दूसरे की भी कहां दे माल लेता हूँ इसकी speed मैंने माल ली s s units per minute ठीक है s km per minute इस type से माल ली मैंने ठीक है इसकी speed को मैंने s माल लिया तो distance क्या होगा 20 into s total distance कितना है 20 into s time into speed speed मैंने उसी unit में माल ली जिसके अंदर km per minute में ही माल ली मैं इसको भी convert नहीं करना जा रहा हूँ तो speed मैंने माल ली s तो time into speed ये distance आ गया अब देखते हैं दूसरे बंदे को ये double speed पर जा रहा है ओके लेकिन distance कितना कवर कर रहा है 25% less ये बंदा तो इतना distance कवर कर रहा है इससे 25% less यानि कि इसका 3 4 इतना distance कवर कर रहा है ये बंदा ठीक इतना distance कवर कर रहा है और speed कितनी है speed है जी 2s पहले वा में स्पीड अब टाइम आ जाएगा ऐसे भी कर सकता बिल्कुल बेसिक से ऐसे एस कट गया चार पांचे बीस पांस तिये पंद्रा बटे दो साड़े साथ मिनाट कभी भी ऐसे नहीं डरना मैं इतने मैंतों को कैसे याद करूंगा आपको परस्पेक्टिव दे रहा हूं आपकी सोच को बढ़ा रहा हूं वो ज़रूरी है आपको ये समझ में आ रहा है वो more than enough है ये टैंस मतल है न मैं याद कैसे रखूंगा मैं याद कैसे रखूंगा आप एक बार में कभी भी आप जिंदगी में कुछ भी नहीं सीख सकते एक बार मैं अपने पानी कहना भी नहीं सिखा दूद कहना भी नहीं सिखा सिखा रेपिटिशन से चιजजा आती है एक्जाम में बड़िया पोस्ट चिहे बड़िया रइंक चिहे जितनी ज़्यादा बार कोई बन्दा रिपीट करेगा चीजों को उसकी रइंक बढ़ती र मालो मिराइका दा दिन छुट भी जाए तो 30 पलस बार मैंने सारे कंसेप्ट से गड़ा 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 रिपेट करती है 30 पलस बार मैत के पूरे से लेवस के कंसेप्ट से मैं निकला और बढ़िया हर एक चीज़ प्रूव करते हुए 80 मिनट में कर देता था मैं टाइम पता नहीं दूसरे बंदे का डिस्टेंस 25 परशेंट लेस है तो अमित का डिस्टेंस मैंने 3 4 माल लिया उसका डिस्टेंस मैं 3 माल लूँगा 25 परशेंट लेस है डिस्टेंस दोनों का पता चल गया हां जी स्पीड अमित की स्पीड कितनी है अमित की जो भी स्पीड है भाई उस दूसरे स्पीड डबल है तो अमित की स्पीड मैंने 1 माल ली इसकी स्पीड मैंने 2 माल ली अमित का टाइम कितना है, अमित का टाइम 20 मिनिट है, और उसका टाइम कितना है, उसका टाइम तो निकालना है, यह लो टी लिख दिया, अब जो भी है आ जाएगा, यहाँ पर आपने टाइम को मिनिट्स में लिखा तो, वो टाइम मिनिट्स में आ जाएगा, सिद्धी सी बात तो देखो इसको बिल्कुल बेसिक वेसे भी करी सकते हैं अगर 20 किलोमेटर गंटे में दोड रहा है तो डिस्टन्स बटे में टाइम तो स्पीड आ जाएगी 5 तो के 20 आठ किलोमेटर पर आर यह जस्ट दो क्योंसे नहीं करवाऊंगा एक चीज़ के उपर तो कम नहीं हो जाएंगे अंडरस्टेंडिंग बिल्ड करने में तो हम आने तीन ले लिए इसको अधरवाइज एग्जाम में हम नॉर्मल वेसे ही करेंगे क्यों अपने दिमाग को इतना ज्यादा तंग करना 20 किलोमेटर डाही गुंटे में कर रहा है तो भाई 8 किलोमेटर पर आर स्पीड है अब यह बोल रहे है कि 32 किलोमेटर कितनी देर में भागेगा तो पहले तो स्पीड 8 किलोमेटर पर आर थी लेकिन अब पहले की स्पीड स double speed पर भागना है यानि कि 16 km पर आर की speed से भागना है तो 16 km की speed से 32 km भागना है तो 2 घंटे लगेंगे खतम खलास ज्यादा सोचना ही नहीं बट एक बार practice कर लेते हैं अपने variation वाले method की इसकी तो पहले case में है वो 20 km भाग रहा था दूसरे case में बताया क्या 32 km भाग रहा है just comparison होता है यहाँ पर distance कितना कितना speed कितनी time कितना यहाँ पर उसको 2 घंटे लग रहे थे और यहाँ पर वो बोल रहे हैं कितने घंटे लगेंगे तो आर्स में ही आएगा यहाँ पर गंटों में time बता है तो गंटों में ही आएगा ठीक कितने घंटे लगेंगे आएगा speed के बारे में बताया यहाँ पर double speed पर भाग रहा है यहाँ पर speed एक unit है तो यहाँ पर speed दो unit है कि आया पड़ा है solve करोगे तो option है clear है समझ में आगी बात इसके बाद आपको अपनी pdf के अंदर mental test one मिलेगा mental test का मतलब होता है कि हमने mentally करना होता है अबने pen नहीं उठाना होता ताकि क्या हो आप steps को mentally कर पाओ कई steps ऐसे होते हैं जो mentally किये जा सकते हैं उनको mentally करने में फाइदा है कई steps ऐसे होते हैं जिनको mentally करने में फाइदा नहीं होता अगर मैं आपको यह बात बता हूँ 8372 into 213 इसको गुणा करो एक बंदे को pen और paper दे दूँ आपको बोलू mentally करो तो आप हार जाओगे उससे तो क्या इसको mentally करने में फाइदा है नहीं है mentally करने में फाइदा अगर मैं बोलूँ एक बंदे को मैंने बोला कि तेरे को paper पर लिख करना पूरा procedure और दूसरे बंदे को बोलू कि तू mentally बताएगा तो मैं बोलू 30 into 2 क्या होता है वो 30 लिखेगा इतने में वो 60 बोल देगा तो इसको mentally करने में फाइदा है कई चीजों को mentally करने में फाइदा होता है कई चीजों को mentally करने में फाइदा नहीं होता है तो mental test के अंदर मैंने ऐसे question चाट कर आपको दे रखे हैं जिन चीजों को mentally करने में फाइदा है आप उन steps को skip कर देंगे लिखना exam में आप क्या दत हो जाएगी उनको mentally करने की तो जो mental test उनको mentally किया करो बलही time लगे ना लगे कभी ऐसे mental test मिलेंगे तो बहुत ही आसानी से हो जाएंगे mentally कभी ऐसे मिलेंगे जो दिमाग पर जोर डलवाएंगे लेकिन वो ज़रूरी है जोर डलवाना आपको क्या लगता है यह फालतु में mental test दे रखे तो mental test की वीडियो ऐसे देखने के लिए नही है तो आप सारे करी लोग है वो question इन questions को करना बड़ी बात नहीं है कहीं सोचो यह एल्ट रगड़ती है mentally करना है clear है तो mentally करना सारे mental test के questions को ओके फिर उससे अगली वीडियो के अंदर मैं आप से मिलता हूँ Hello dear आपका इस वीडियो के अंदर बहुत बहुत स्वागत है इसके अंदर एक बहुत ही interesting एक बहुत ही मज़ेदार हम concept करने वाले हैं और कई ऐसे सवाल जो इस concept के बिना आपको बहुत ही मुश्किल लगेंगे उनको कुछ seconds के अंदर हम इस concept से करने वाले हैं और बहुत ही प clear है जी चलिए जी एक छोटा सा concept है ये lecture भी छोटा ही होएगा ठीक होचे छोटा सा concept है इसके अंदर आज तक जितने भी तरह के सवाल आए हैं वो सारे करेंगे पटकुल मिलाकर 8-9 सवाल यह हम करेंगे लेकिन सारी varieties उसके अंदर हम कवर करते हैं तो ये जो concept है concept lecture 4 time additions का इस इसके अंदर speed and time plus minus मैंने इसका नाम दिया है तरह इसका क्या मतलब है आपको बताता हूँ देखो मैंने इससे पहले आपको क्या सिखाया है मैंने इससे पहले आपको ये सिखाया है कि यह speed को अगर आप 3 बटे 2 गुणा कर दोगे speed को 3 बटे 2 गुणा कर दोगे तो time 3 बटे 2 गुणा ऐसे लिख लेते हैं तो time जो है वो 2 बटे 3 गुणा हो जाए मैंने बता है speed को double कर दोगे तो time half लगेगा उसी distance को travel कर दोगे speed को 5 गुणा कर दोगे तो time 1 फिफ लगेगा अगर आपको double time में उस distance को अगावर करना है तो अद्धी speed से काम सलजाएगा तो यह तो गुणा की चीज़े हैं जब speed कुछ गुणा होगी तो time उसका reciprocal गुणा होगा लेकिन examiner हमेशा आपको इस type के question नहीं देता है ठीक है कि आपको speed और time कितने गुणा हो रहे हैं यह वह आपको बता रहा हूँ कभी कभी plus minus के आपको question दे देता है कि किसी बंदे ने क्या किया किसी बंदे ने अपनी speed को 5 बढ़ा लिया और इसके कारण उसको time जो हो एक गंटे कम लगा कि speed इतनी speed में इतना add कर दिया तो time में इतना subtract हुआ वो गुणा में नहीं बताता है वो plus minus में बता देता है distance same है कि उसी same distance को cover करने के लिए speed को 10 बढ़ा दिया तो time उसको एक गंटे कम लगा speed को 10 घटा दिया तो time उसको 2 घंटे जादा लगा तो जब चीजें गुणा में हो रही हो तो speed 3 बटे 2 गुणा होई तो time 2 बटे 3 हो जाएगा ये okay है इससे हम करेंगे लेकिन ये नहीं कि speed में 5 जोड दिया तो time में 5 घटा दोगे नहीं गुणा में variation काम करते है प्लस माइनस में नहीं करती है तो इसलिए ये नाम दिया है तो जब भी प्लस माइनस वाले questions होएंगे तो उनको हम इस तरीके से कर रहे होंगे मैं आपको equation दिखा दूँ तब आप समझ बाओगे देखो due to inclement inclement का मतलब बता है खराब खराब मोसम के काण due to inclement weather खराब मोसम के काण एन एर प्लेन तो यहाँ पर सिर्फ इसक्वेशन को करने पर focus मत करना पहले तो करो मेरे बताने से पहले करो एक बार इसको उमीद है कि कर लिया होएगा लाइक बच्चे हो या ना लाइक बच्च्चे हो चेंज आया इसकी स्पीड में अब की बार चेंज वो ऐसे नहीं बता रहा गुणा में कोई पहले की स्पीड बता दे अब की स्पीड बता दे तो हमें बता लग जाएगा कितने गुणा हो गई है या फिर क्या रेश्यो है नहीं उसने पहले की speed नहीं बताई उसने सिरफ यह बता दी कि उसकी speed जो है कम होगी 300 km परार से यदि कि speed के अंदर क्या change है speed के अंदर आया change minus 300 km परार तो अब time के अंदर क्या change आएगा अगर कम speed पर जाओगे तो ज्यादा time लगेगा time के अंदर कुछ plus में change आएगा तो time के अंदर change आया कि उसको 2 गंटे ज्यादा लग गए उसको 2 गंटे ज्यादा लग गए time के अंदर change आया plus 2 hours तो इसलिए बोल रहा हूँ कभी speed में plus change आएगा तो time में negative change कभी time में plus change तो speed में negative change तो इस तरह के questions है इनको हम कैसे deal करेंगे वो देखते हैं तो जितने भी methods हैं इनको deal करने के एक एक करके समझते हैं अगर exactly इस तरह का question है तो best method रहेगा options चेक करना अगर उसने आपसे यह पूचा है then the scheduled duration की normally कितना time उसको लगना चाहिए flight को scheduled duration कितने गंटे की है अभी तो मोसम खराब हो गया तो speed को कम करना पड़ा अगर मोसम खराब ना हो actual में schedule में कितनी duration है कितने time में उसको जाना चाहिए लेकिन क्या है कि वो हमेशा ये निपूचता कि कितनी speed है कितना time लग रहा है वो कभी-कभी इन questions को ऐसे पूचता है कि हम option use नहीं कर पारे यहां पर तो आप option use कर सकते हो मैं पहले option को use करता हूँ यह मान लेता हूँ कि schedule duration याने कि normal उसको जो time लगता है वो उसको एक गंटा लगता है पहले option को check कर रहा हूँ तो अभी वो दो गंटे लेट हो गई तो अभी उसको तीन गंटे time लग रहा होगा अभी उसको तीन गंटे time लग रहा होगा और distance कितना है distance 1200 km है तो अगर normal duration एक गंटे है तो 1200 km distance travel करने में एक गंटा तो speed कितने की है आप बोलोगे 1200 की speed है भाई नौर्मली मैं सब कुछी raise करता हूँ मैं option 1 को use कर रहा हूँ नौर्मली उसको एक गंटा लगता है 1200 km travel कर रहा है वो एक गंटे में तो उसकी speed है 1200 बटे 1 1200 km पर आर अगर उसको 2 गंटे लेट वो हो गया तो 1 पलस 2 3 गंटे में पहुंच रहा है तो 1200 बटे में 3 उसकी speed कितनी होगी या आप बोलोगे सिर्च 400 km पर आर तो पहले option के according तो उसने अपनी speed को 800 km पर आर कम कर लिया तो यह तो गलत है क्योंकि equation के अंदर तो उसने अपनी speed को 300 km पर किया अब अगले वाला देख लेते हैं सही माल लो normal duration डेड़ गंटे की तो डेड़ गंटे में उसकी speed कितनी रहती है डेड़ गंटे में उसकी speed रहती है जी यह ठीक है 300 के बारा 800 उसकी normal speed 800 है तो ठीक है उसको 2 गंटे ज्यादा लगे तो 7 by 2 से डिवाइड करूँगा अभी इसको 1200 को तो क्या यह डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा fraction में आ रहा है तो यहाँ पर भी बात बनेगी नहीं यहाँ पर भी 300 km का फरकाएगा नहीं exactly 300 का फरकाना चाहिए ना यहाँ पर 800 है तो यहाँ पर 500 होना चाहिए 300 की स्पीड कम किया ठीक है अब मैं option C को चेक कर रहा हूँ अगर 1200 km वो नॉर्मली 2 गंटे में जाती है तो उसकी स्पीड 600 km परार है इस option के इसाब से यह बोल रहे हैं उसको 2 गंटे ज्यादा का time लगा तो 2 प्लस 2 उसको 4 गंटे का time लगा अगर 4 गंटे में 1200 km जा रही है तो 1200 बटे 4 उसकी स्पीड 300 km परार होगी तो क्या यहाँ पर 300 का फरक आया आया question में भी 300 का फरक है जी हाँ यानि कि यही उत्तर है clear है clear है कि नी आप options को कैसे भी use कर सकते हो मैंने time के हिसाब से use करके बता है मैं दूसरे त्रिके से भी use करके बताता हूँ normally उसको एक गंटा लगता है तो 1200 km वो एक गंटे में travel करते है तो speed कितने की होगी मैं यहाँ पर speed लिख रहा हूँ 1200 की हो गई ठीक है अगर मैं इसकी speed को 300 घटा दूँ यानगी 1200 km को अगर मैं इसमें से 300 घटाऊ 900 900 की speed से travel कर वाऊं तो क्या 2 घंटे ज्यादा लग रहे हैं यहाँ पर एक गंटा लग रहा था क्या यहाँ पर 3 घंटे आएंगे यहाँ पर एक गंटा लग रहा था number 2 number 2 मैं आपको बताऊँगा बिल्कुल basic method उसके बाद मैं आपको formula बताऊँगा और उसको याद कैसे करना है वो बताऊँगा formula आया कहां से वो ही बताऊँगा तो भाई जो distance है वो 1200 km है तो 1200 km formula basic method बहुत ही simple है हमें पता है ये बोल रहे हैं उसने अपनी speed को 300 कम किया तो 2 घंटे late हो गया तो time is equal to distance by speed time is equal to distance by speed तो distance 1200 है जब 1200 distance को अब वो 2 घंटे late हुआ है यानि कि वो 2 घंटे ज्यादा ले रहा है अगर 1200 distance को ध्यान से सुनिएगा उसकी speed मैंने माली s जब वो s speed से travel कर रहा था तो उसको इतना time लग रहा था distance by speed क्या आगया time और जब वो s minus 300 speed से travel कर रहा था तो उसको time लग रहा था इतना distance upon speed time मैं time को compare कर रहा हूँ distance by speed का मतलब होता time तो पहले उसको इतना time लग रहा था अब उसको इतना time लग रहा है और अब उसको 2 गंटे ज्यादा लग रहा है तो मैं इसको compare clear चरीय solve कैसे होगा तो देखो इस 1200 को common ले जाकर मैं इधर लिखूँँगा किया जाएगा 2 बटे में 1200 अधर इधर S आएगा इधर S माइनस 300 आएगा S में से S माइनस 300 S में से एक ऐसी चीज़ घठाओगे जो S से 300 चोटी है तो 300 ही आएगा ठीक चीज़ और निच्चे आएगा S इंटू S माइनस 300 इसको समझे लो इसको मैं बहुत short करवाने वाला हूँ आपके लिए पहले इसको एक बार समझे लो clear है जी अब 2 से मैं इसको काड़ दूगा 2 सिक के 12 और इस 300 को निच्चे ले कराऊंगा into 300 तो हमने क्या करना है मेरे भाई हमने ऐसे दो नमबर निकालने है जिनका product ये एक नमबर है ये एक नमबर है ऐसे दो नमबर निकालने है जिनका ये product हो और उनके बीच में 300 का gap हो या फिर आप ऐसे मान सकते हो इस product को ऐसे दो नमबर में तोड़ना है जिन में 300 का gap हो तो मैंने आपको एक चीज बताई थी ये गुणा है ये उन दो नमबर की गुणा है गुणा में से उस चीज को दो बार निकालना होता है और एक बार 300 यहां से निकाल लिया 300 दुनी 600 दो बार मैंने 300 निकाल लिया यहां से मैं एक बार 300 निकाल लिता हूँ यानि कि इनके बीच में 300 आग था 300 मैंने निकाल लिया तो सिरफ एक का gap चीए मैंने एक बटे 300 कर दी 300 आग चीए था practice करेंगे tensor मत्रा तो मैंने situation को एक फटे 300 गुना कर दिया मैंने आपकी calculation को भी एक फटे 300 गुना कर दिया 300 का gap चीए था कौन करेगा इसको तो हमने 300 से divide कर दिया यहाँ पर 300 से एक बार divide करेंगे तो कि वो gap है वो difference है difference और sum में से एक बार निकालना होता है product में से दो बार निकालना होता है यहाँ से मैंने दो बार निकाल लिया तो चीज दो आगी 2 को ऐसे दो हिस्सो में तोड़ो तकी एक का gap तो दो एक कम दो अब एक 300 इसको दे दो एक 300 इसको तो 300 दूनी 600 300 कम 300 300, S की value, S की value 600 है, S माइनस 300 की value 300 है, ये छोटा है 300, छोटे वाले की value, बड़े वाले की value, S की value 600, उसकी normal जो speed है 600 है, 300 कम करने के बाद उसकी 300 होगी, वो बोलने की normally कितना time लेती है, normal speed अगर 600 है, तो 1200 किलोमेटर जाने में 2 घंटे ले, बहुत ही तसली से आपको समझाओंगा, सिरफ सीखते रहे, यहाँ पर मैंने time को compare किया, मैं करने को speed को भी compare कर सकता हूँ, sir speed को कैसे compare करोगे, speed is equal to distance upon time, पहले वाली situation में distance कितना था, sir 1200, time कितना लग रहा था, sir पता नहीं, मैंने माल लिया, gt, ठीक है, पहले वाली situation में उसको ज्यादा लग रहा था गा, अब की बार उसको ज्यादा लग रहा है, पहले वाली situation में speed जाता थी, जब उसने अपनी speed को कम कर लिया, तो t plus 2 गंटे, 2 गंटे जाता लग, पहले वाली situation की speed है, distance upon time, यह speed है, यह दूसरे वाली की speed है, तो दूसरे वाली की speed तो कम है, कितनी कम है, 300, तो this minus this is equal to 300, clear, अब कैसे solve करेंगे, exactly उसी तरिक कैसे solve करेंगे, इस 1200 को उठा कर उधर लेकर जाएंगे, तो इधर हो जाएगा 300 बटे 1200, तो मैं पहले ही काड़ देता हूँ, इधर T plus 2, इधर T, तो T plus 2 में से T को घटाओगी, तो 2 आएगा T plus 2, दो बड़ा है, निचे आज आएगा T into T plus 2, आप बोलेगे जी हाँ, इस 2 को मैं उधर भेज रहा हूँ, दो चोके 8, इस 8 को ऐसे 2 numbers में तोड़ना है, जिनके बीच में 2 का गयप हो, जब इतने चोटे मोटे number हैं, तो यह नहीं है, कि यहां से एक बार 2 चिननू, वहां से 2 बार 2 चिननू, जब इतने चोटे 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 number है, तो चीनने में ज बिल्कुल basic चीज समझ गए, अब मैं यहां पर आपको एक तीसरी चीज बताता हूँ, formula जो कि हम याद रखेंगे, यह basic मैंने क्यों समझाया, ताकि आपको basic BI, ऐस equation में ऐसे करते हैं, एक अदे equation में बीच में basic वेसे भी करेंगे, ताकि आपको basic BI, और formula मैं आपको याद करेंगे, क्योंकि वो जल्दी solve करवाता है, और ताकि उसको हम याद कर पाएं, तो देखो, ऐस equation में क्या होएगा, ऐस equation में generally यह होएगा, कि वो यह बोलेंगे, कि एक बंदा, हम example ले लेते हैं, एक बंदा, यहापर लिख लेते हैं, speed, मालो s की speed से जा रहा था, तो बाद म है, अगर उसने अपनी speed को x km पर आर बढ़ा लिया, तो speed के अंदर उसने क्या किया, x km पर आर बढ़ा लिया, तो उसके कारण क्या हुआ, उसके कारण उसको time जो है, वो 3 आर्ष कम time लगा, अगर वो speed को बढ़ा लेगा, तो time कम लगेगा, speed को घटा लेगा, तो time ज्यादा लगेगा मैं कहना चाहरा हूँ एक चीज बढ़ेगी तो दूसरी गटेगी एक गटेगी तो दूसरी बढ़ेगी तो यहां से हम फॉर्मुला जनरेट करने की कोशिस कर रहे है तो फॉर्मुला कैसे जनरेट करेंगे मैंने डिस्टन्स को माल लिया डी कि डी डिस्टन्स पहले कितनी स्पीड पर ट्रेवल हो रहा था पहले अब टाइम कम लग रहा है ना ठीक डी डिस्टन्स पहले कितनी स्प पर ट्रेवल हो रहा है ताइम जो है X speed जो है X ज्यादा कर लिया उसने ठीक कहले इतने ट्रेवल हो रहा था अब इतने ट्राइम में ट्राइम में ट्राइम हो विली तयम है डिस्टेंस पॉनम स्पीड में होता है तो अब T gh File FR कम लग रहे हैं कि यह वाली वैलू ट gh चोटी है यह क्या है यह नहीं कि अब t गंटे लग रहे है अब t गंटे कम लग रहे है यह time का change है that is equal to t ऐसे ही हमने इस question को solve किया था तो इस question को solve करने के बाद क्या हुआ था हम थोड़ी सी हमने ऐसे cross multiply की थी हम एक stage पर पहुँचे थे उस stage को मैं जल्दी लाना चाहरा हूँ आपके लिए बस इसलिए formula आद करौँगा और कोई purpose नहीं है तो इस d को मैं पकड़ कर इदर ले आऊँ तो बच जाएगा x निच्छे आजएगा s into s plus x आप बोलोगे जी सर अब उपर वाले को मिटो दें जैको मैं जब ऐसे पूछ हूँ कि उपर वाले को मिटो दें या ना मिटो तो हावर लिया आगरो क्योंकि मैं तो ऐसे मिटोने वाला हूँ आपकी बेस्ति होने से तो बच जाएंगे उपर s s plus x ये उधर जाएंगे या फिर d को मैं इधर लेकर आ रहा हूँ ये दोनों चीज़े उधर जाकर पलट जाएंगे ऐसे मालो निचे आ गया x और उपर क्या है t into t तो ये है formula अब ये तो याद नहीं रहेगा लेकिन इसको मैं याद रखने लाइक form में ब बता रहा हूँ तो मैं उसको याद करने का जुगाड बताऊंगा ऐसा कभी नहीं होएगा कि मैं याद करने का जुगाड ना बताऊँ और आपको बेश्ट जुगाड बताऊंगा तो ये s क्या था बाई ये s है वो वाली speed जिस speed पर ये पहली चल रहा था s plus x क्या है s plus x है वह वाली speed जिस पर यह दुबारा चल रहा था फॉर्मुले को हमें से याद करेंगे distance is equal to आपको एक formula याद है distance is equal to speed into time आप बोलोगे जी हाँ तो इसी format में याद करेंगे distance क्या होता है speed into time तो देखो distance is equal to यह है वह वाली speed जिस पर यह पहले चल रहा था कम speed पर यहाँ पर उसने speed घटाई ही है ठीक है ओके s1 s2 ऐसे question में 2 speeds होएंगी कभी वो 300 km बढ़ा देगा कभी वो 300 km घटा देगा 1 s1 होगी 1 s2 होगी यह क्या है जी यह वो है जो इन दोनो speed का difference है तो इसको मैं लिख दूँगा delta s याने की difference speeds का difference और यह t यह t क्या है t वो time है क्या जितने time में जा रहा है नहीं यह time का difference मैंने क्या बोला था speed x बढ़ा दी तो time t कम लगा time कितना कम लगा time कितना ज्यादा लगा यह वो चीज़ है तो this is delta t clear समझे में आगी बात तो s equations में आपने क्या करना है आप यह चीज़ याद रखनी है speed के लिए यह पुरा डिबबा है जो कि सब कुछ इसके अंदर speed ही है s1 s2 speed है नीचे delta s speed है s1 s2 बटे delta s और time एको speed के लिए यह है और time के लिए यह है अब आपको याद करने में आसानी रहे है s1 s2 बटे speeds का जो difference है यहने की delta s और यहाँ पर delta t time का जो difference है speed इतनी ज़्यादा हो गई इतनी कम हो गई वो यहाँ पर आएगा time इतना ज़्यादा कम हो गया वो यहाँ पर आएगा clear है यह formula याद करोगे तो अब इस question को हम कैसे कर पाएंगे अब यह apply करते है और इसको actual में याद करने में फाइदा है नहीं तो मैं बिल्कुल भी याद नहीं करवाता पाल तो क्या चीज़े में करवाता है नहीं आपको पता है सारी relevant करवाता हूँ ठीक है सब भी करवा रहा हूँ distance बता रखा है हांजी सर बता रखा है 1200 is equal to S1 पहले कितनी स्पीड थी यहां पर उसने बताया नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है आप S1 लिख लो X लिख लो A लिख लो कुछ भी लिख लो S लिख लो बाद में कितनी स्पीड थी S-300 स्पीड को गटाया गया था निच्चे क्या लिखेंगे जल्दी हो जाए आपको जिस्ट दो लिखना है जो भी डिफरेंस हो लिखना है पोस्टिव लिखना है यानि कि पहले पहुंच गा तो माइनस टू लिख दो ना सिरफ दो लिख दो बस तो यहां से क्या हुआ अब यह देखो अब यह 300 इदर जाएगा बस उस जगह पर हम जल्दी पहुंच के अभी हमने सिरफ इसको ऐसे 200 में तोड़ना है जिनके बीज में 300 का गया पर वह आप इसलिए कर लोगे इसमें से दो बार 300 चिनोगे और आजाएगा और इस चीज के में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करवाऊंगा इनको कैसे तोड़ना है कई सारे आगे जितने फिर क्वेशन होंगे इसमें इसी की प्रैक्टिस होएगी बस बैसिकली और फॉर्मला याद गरेंगे हम तो यहाँ पर तो अपना अंसर आ गया है यहाँ पर S की वैल्यू आ जाएगी S की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पर S की वैल्यू आ जाएगी जी 600 ठीक है नॉर्मल और S 600 माइनस 300 घटने के बाद 300 तो हमें तो नॉर्मल स्पीड चीज है और यहां पर मैं options का use आपको नहीं करके बताऊंगा जैसे last question है इसके अंदर हम definitely option का use कर शकते थे इस question के अंदर भी हम option का use कर शकते हैं कि 480 km को original speed से travel करेगा तो कितना time लगेगा तो मैं time से divide करूँगा और देख लूँगा चेक करके लेकिन कई बार ऐसे question आ रहे हैं जापर option का use नहीं कर सकते तो मैं उस तरीके से करवाऊंगा option तो आपका दिल करे तो करी लो use कभी बेगा एक अबर्ड ए distance of 240 km at a certain speed कुछ speed पर वो 240 km का distance कवर कर रहा था प्लस माइनस का question आएगा speed बटा देगा time गड़ जाएगा speed गटा दे time बढ़ जाएगा head his speed भी ने 8 km less अगर उसकी speed 8 km कम होती तो उसको एक गंटा ज्यादा लगता formula याद है distance is equal to s1 s2 बटे में delta s into delta distance बता रखा है बता रखा है जी 240 km 240 is equal to अगर उसने अपनी speed 8 km कम कर ली तो आप कैसे लिखोगे s और s-8 speed को s माल लो बाद में उसने s-8 कर ली तो speed के बीच में 8 का फरक आया 8 km कम कर ली time के बीच में कितना फरक आया जी एक का फरक है ठीक है तो यह 8 इदर उपर चला जाएगा अब आपने क्या करना है इसको ऐसे दो हिस्सों में तोड़ना है जिनके बीच में 8 का फरक हो तो मैं बोलूँगा काम करो यहां से 8 को दो बार चीन लो एक बार मैंने यह चीन लिया और 8 तिये 24 दो बार मैंने product से 8 को चीन लिया difference में से एक बार चीन लो अपने 8 का gap करना है मैंने उस में से 8 आठ का gap करना यह gap है gap कितने करना दो नंबर में 8 का और यह क्या है यह product है तो मैं gap में से 8 को एक बार चीन रहा हूँ यानि कि gap एक का ही करना है और product 30 होना चीए calculation को चोटा करा हूँ तो 30 को ऐसे दो इसो में तोड़ सकते होगी नहीं जिनमें एक का gap हो तोड़ सकते हो जी 5 चीन के 30 अब जो अपने 8 चीने थे ना यह 2 यह दे दो एक इसको एक इसको तो 8 पांच चालीस आठ चिक के 48 अब S की value क्या होगी एक तो S है 1 S-8 है तो S-8 तो definitely छोटा है तो S बड़े वाला है S की value है 48 48-8 यह है 40 तो यह नॉर्मल उसकी speed 48 है 48 km पर आर अब यह बोल रहे हैं कि 400 किलोमेटर जाने में कितना टाइम लगेगा तो distance बटे स्पीड 10 कंटे लगेंगे option डी एक्चुल्ली आए वाक्वेशन है क्लियर है अब इस क्वेशन को करेंगे मैं पानी पीलू इतनी देर में कर लेंगे बिना वीडियो को पॉस्ट करके रोकने नहीं वीडियो हां जी हो गया की नहीं हो गया कि ट्रेन कवर्श 450 किलोमेटर ठीक है इस पीड है फाइव किलोमेटर पर आर मोर अगर स्पीड पांच गंटे ज्यादा होती तो एक गंटा कम लगता है एक्जक्ली सेम सिच्वेशन है ठीक है चीज यूज कर लेते है फॉर्मुला 455 डिस्टेंस इकल टो स्पीड में 5 का फरक है पांच ज्यादा होती है S into S प्लस 5 स्पीड में फरक है 5 का टाइम में फरक है 1 का और ये फोर्मला distance is equal to speed into time, speed तीन फॉम में है, भूल मत जाना, कई ऐसे formulae हैं, जैसे profit and loss के अंदर एक करवाया था, कई ऐसे formulae हैं, जो आप कई दिन नहीं करोगे, तो भूल जाओगे, हाला कि मैंने आपको neymonics करवा रखे हैं, उनको याद करने के बाए, तो क्या है जिस चीज का question आजाए, उसको आप रखड़ता हूँ, भूलने की नोबत नहीं है, तो इस 5 को इधर बेज़ दो भाई, तो देखो, दो नमबर है जिनके बीच में difference कितने का है, पांच का, इन दो नमबर के बीच में difference कितने का है, पांच का, और product कितना है ये, तो मैं क्या करता हूँ भाई, difference में से तो चीज एक बार चिन नहीं होती है, मैंने यहां से एक बार चिन ली, पांच, पांच से कम पांच एक का difference होना चीए, यहां से 5 दो बार चिल लूँगा तो product आ गया, 9 into 10, 90 तो 90 को ऐसे 2 इसो में तोड़ना है कि difference एक का है तो 9 और 10, अब जो आपने यहां पर 2-5 चिलने थे ना, इनको दे दो ठीक है, एक तो S है, 1 S plus 5 है, तो S जो छोटे वाला होएगा यहने की 45, S है 45, क्या पूछ रहा है, कि अगर वो अपनी नॉर्मल स्पीड पर है, 315 किलोमटर कवर करेगा, कितना टाइम लगेगा 315 बटे में 45, क्याना लग रहा है इसको, 7 गंटे लग रहे है ठीक है, clear है A train is to cover 370 किलोमेटर at a uniform speed पहले मेरे से पहले तुम करो एक ट्रेन को 370 किलोमेटर ट्रैवल करने हैं, uniform speed पर After running 100 किलोमेटर, the train could run at a speed 5 किलोमेटर पर आर 100 किलोमेटर इसने दोड लिये, 100 किलोमेटर तो जितनी भी speed पर इसने दोड़ना था इसने दोड लिया, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये 5 किलोमेटर पर आर कम speed पर दोड़ पाई Normal speed से, technical fault हो गया The train got delayed by 36 minutes, इस कान 36 minutes delay हो गई तो पहले 100 किलोमेटर तो इसने normally दोड़े, उसमें तो कोई फरक नहीं आया यहाँ पर पंगा पड़ा आखर के 270 किलोमेटर में Last के 270 किलोमेटर में इसकी speed 5 किलोमेटर पर आर कम हो गई, time 36 minutes जाता हो गया तो बस इसी situation को represent कर दो Distance is equal to speed into time Speed याने की 5 किलोमेटर कम होई थी S into S minus 5 बटे में speed delta S का है 5 और time, अब speed हम डील कर रहे है किलोमेटर पर आर में, distance डील कर रहे है किलोमेटर में तो time किस में डील करेंगे, आर्ष में, तो 36 बटे 60 clear है, इसको solve करते है तो 12-36, 12-50 3 से इसको काड़ देते है, 90 वर ठीक है और ये 5 और 5-25 है, इसको भी धरबेश देते हैं ये लोजी ठीक है, तो दो ऐसे नंबर है जिनके बीच में 5 का gap है और product उनका ये है तो अब तक तो आप इतने समझदार हो गए हो ये अगर gap 5 का है, gap जो difference है वो 5 का है तो मैं 5 चीन लो, 5 है कम 5 अगर मैं चीन पहूं तो, difference मैंने एक का कर दिया एक का difference होना चाहिए यहां से मैं 2 बार 5 चीन लो, या निकी 25 चीन लो तो 90 को ऐसे तोड़ना है ये सारे ऐसे question है, जो पहले आए हुए मैंने खुद नहीं बनाए कहीं ये सोचो, ये जान भूज़के ऐसे 5 ये पांच ऐसे 2 बार 5 ऐसे बना कर लाया हूँ अब तक अगर आपको ये समझ में नहीं आ है कि मैं आपको impress करने के लिए कुछ ऐसा नहीं करूँगा वैसे तो आई गया हुए आपको impress करने के लिए मैं कोई भी ऐसी काम नहीं करूँगा मेरे को गलत लगते हैं काम मैं आपका जो exact exam है वो crack करवाना चाहरा हूँ मैं आपको कोई maths में गयानी नहीं बनाना चाहरा हूँ हां लेकिन इंट्रेस्टिंग वैसे पढ़ाना चाहरा हूँ कि आपको maths भी आई स्पीड जो हूँ नॉर्मल इसकी स्पीड फिफ्टी है इसमें तो हम उपसिंग कर शकते थे हैं कर शकते थे एक वेसे अगे से क्वेस्टिन आएंगे जहां पर उपसिंग करना मुस्किल हो जाएगा अखिल टेक्स 30 मिनिटेक्स एक्स्ट्रा तू कवर ये डिस्ट्न funkरे सिट्सट्र डेर्ड़र किला मैटर ठीक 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 तूज केफुल स्टोप नहीं आएगा अठीक ऐससर मिन ज्यादा लग जाती है अगर वह 500 km ट्रेवल करता है कि डिस्टेंस ए 500 km का 10 km पर हार slower speed पर ठीक है यहीं पर उसने बता दिया question को solve करने का माम लाग गे तो वो question पूछ रहा है how much time will he take to drive 90 km if he drives 50 km पर हार slower than usual ठीक है 30 minute extra लगते है time हो रहा है plus 30 minute और speed हो रहा है minus 10 minute तो वही चीज़ यूज़ करेंगे distance is equal to speed into time तो speed में कितने का फरक है 10 का तो s into s plus 10 पटे में delta s is 10 और time में फरक है 30 minute का मैं गंटों में बतलूँगा 30 पटे 60 यानिकी एक पटे 2 तो 10 दूनी 20 20 इधर उपर चला जाएगा यह लो इसको ऐसे 2 number में तोड़ना ऐसे 2 number जिन में 10 का gap है अगर gap 10 का है और product इतने का है तो क्या मैं यहाँ से 2 बार 10 चीन सकता हूँ जी हाँ तो एक बार मैंने 10 में gap चीन लिया 10 एक कम 10 2 बार यहाँ से 10 चीन लिया कभी कभी क्या होगा आप पूरा 10 नहीं चीन पाओगा तो हम 5 से 2 जो भी चीन पऊएंगे प्रोड़क्ट पर डिपेंड करता है सारी चीज चीन पाएंगे कि वहाँ पर वो चीज दो रड़ ना हो यहाँ पर 10 दो रड़ ना हो तो फिर क्या करते हैं नहीं चीन पाते हैं ठीक है तो 15 दूनी 30 30 को ऐसे दो नंबर में तोड़ना है जिनके बीच में एक का गया पुछ है पांचे 30 आपने दो बार दस चीना था जी तो दे दो दोनों को एक एक ये 60 है ये 50 है एस की वैलिव 50 है एस प्लस दस की वैलिव 6 है एस चोटे वाला ही होगा तो ये एस 50 हो ये बोल रहा है कि जो उसकी नॉर्मल स्पीड थी उससे 15 क्लिम्योटर पर आर मन्दा जाए तो नॉर्मल स्पीड उसने sore my mistake my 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 mistake ये एस माइनस 10 होना था टिक clear उसे लो स्पीड पर चला था न वो यानि कि S की वेल्यू बड़े वाली होईगी S माइनस 10 तो चोटा है तो S की वेल्यू 60 होईगी अब यह बोल रहे हैं कि जो उसकी usual स्पीड है उससे 15 किलम्टर कम स्पीड पर जाए तो 60 माइनस 15 पर 45 45 कि स्पीड पर जाए तो उसको कितना टाइम लगेगा दो गंटे option C कितना टाइम लगेगा दो गंटे ठीक है यह बताओ पेसेंजर ट्रेंच देपार्ट प्रों डेली एच सिक्स पिम फॉर मॉंबई ये यहां पर क्यों करवारे हो होई में समझा भारा है किस्टे आओ यहां पर मैं क्यों करवारे हूं वही बताद मेस्ट लगेगा यह CDS में पूछा गया question है एक्जाम का question यह दिल्ली है यह मुंबई है यह passenger train departs from Delhi यह passenger train है यह यहाँ से जा रही है उस तरफ ही जाएगी definitely है मुंबई की तरफ यह 6 बजे चलती है ठीक है और यहाँ से एक express train चलती है यह इस तरफ आ रही है और यह 9 बजे चलती है ठीक है 9 AM यह चल रही है 6 AM तो इसकी speed जो हूँ 15 km पर आर ज्यादा है जो express train है इसकी speed 15 km पर आर ज्यादा है two trains meet each other mid route mid route का मतलब है route के mid में route के beach में बिल्कुल दोनों train beach रास्ते में एक दूसरे से मिलती है beach याने की exactly middle की बात हो यहाँ पर exactly middle तो यहाँ पर situation क्या है इस train ने जितना distance travel किया है इस train ने भी उतना ही distance travel किया है दोनों ने same distance travel किया है दो situation है दोनो situation के अंदर same distance travel हुआ लेकिन इस situation के अंदर क्या हुआ यह यह बता रहा है कि situation के अंदर speed 15 km पर आर ज्यादा थी अच्छा, तो हम तो जो question कर रहे हूं उसमें ये है, speed 15 ज्यादा थी तो time 5 गंटे कम लगा, time 2 गंटे कम लगा, इसमें क्या बता रखा है, देखो ये कितने बज़े चली थी 6 बज़े, ये कितने बज़े चली में, तो जरूरी नहीं है, कि एक बंदे की ही 2 situation हो, कि अगर ये अपनी speed को इतना बढ़ा ले, तो time इतना कम लगेगा, यहाँ पर 2 चीजों के लिए same situation होगी, तो यहाँ पर भी हम चीज यूज कर सकते हैं exactly same, तो दिल्ली और मुंबई में कोई फरक बता रख खाया, distance बता रख खाया, 1080 तो भाई अगर यह पूरा distance 1080 है, तो 1080 divided by 2, यह distance हो गया, 540, यह distance हो गया, 540 अगर मैं 540 km distance को 2 speed से travel करूं, हैं, या express train की speed मैंने माल ली E, ठीक है, passenger train की मैंने speed माल ली, एक ही form में लिखनी पड़ेगी E-15, इसकी speed पंदरा कम है, या तो मैं E की speed पर travel करूं, या E-15 की speed पर travel करूं, दो speed हैं, तो जब वो 15 km ज्यादा की speed पर travel हो रहा है, यानि की E की speed पर travel हो रहा है, तो उसको क्या हो रहा है, तो 15 km ज्यादा ही माल लेते हैं, ना ऐसे क्यों हो, क्यों आपको लग रहा है देखो ये 9 बज़े चलिए 6 बज़े 3 गंटे बाद में चलिए फिर भी उतना डिस्टंस कवर कर दिया तो अब देखो डिस्टंस कितना है 504 एक जारा सी मत कर देना 540 डिस्टंस ट्रेवल किया है दूनों ने 540 के अंदर ये फरकाया है तो 540 को हम S या S पलस 15 की स जाएगा तो 2 नमबर के बीच में कितने का गैप चीए है दो ऐसे नमबर है जिनके बीच में 15 का गैप है और उनका प्रोड़क्ट यह है तो 15 में से एक बार पंदरा चीन लू यहां से दो बार यहां से बंदरा दो बार चीन ही नहीं पाओगे इसके अंदर नहीं है साएद में खीन पाईंगे मैंने सुचां एक वैसन है तो मैने पंद्रा एक बार शेन लिया तो तो पंद्रा में यहां पर दो बार शेनों गा याना कि फंद्रा एक बार मैंद दीलॉईद लिया से गयाप एक का होना चाहिए मैंने एक पांच चीन लिया एक पांच चीन लिया चीन लिया की नहीं 5 एक मस पांच तो नहीं तरस दो पंदरा बन था 5 और 3 चीन लिया दो तीन 6 ये वाला हूँ 2 3 यानिकी 9 9 चीक्ष्योपन तो यहां पर बच गया 12 12 को ऐसे 2 में तोड़ो जिन में एक का गयप हो तो आप बोलोगे सर 3 चो के 12 अब इनको 15 वापिस करो जो लिया था 15 तिये 45 15 चो के 60 S और S प्लस 15 यह निकि S की वेल्यू क्या है 45 इस ट्रेन की स्पीड 45 इस ट्रेन की स्पीड 60 है जो भी पूछ रहा है देख लेंगे At what time do they meet वो कितने time पर meet करती है तो आप यह देख लो इस ट्रेन को कितना time लगा यहां तक यहां जाने में या यह देख लो इसको यहां से यहां तक जाने में कितना time लगा कितने बज़े मिली ठीक है इस ट्रेन की स्पीड कितनी है इस ट्रेन की स्पीड है जी 60 S प्लस 15 60 तो 540 किलोमेटर ट्रेवल करने में 6 नहीं मिचे हो और इसको 9 गंटे लगे होंगे ये 11 बजे 9 बजे चली थी और 9 गंटे 9 और 9 अठारा 18 बजे मिलती है 18 बजे का मतलब क्या है 18 में से 12 को गटा ना चरह 6 6 बजे मिलती है शाम के 6 बजे अच्छा ये PM चली थी मेरी गलती है बाई ये PM चली थी AM नहीं चली तो यानि कि ये सुबह के 6 बजे हो जाएगी सुबह के 6 बजे 6 से Clear Clear है की नहीं मज़ा आया इस सवाल को करके ये बताओ अब देखूंगा इसको आप मेरे भी ना करोगे की नहीं वैसे आप कर्श रखते हो बिल्कुल भी मस्किल नहीं है और मैं बहुत खुश होँगा आप करते होगे तो प्लीज इसे करते हो ये CGLT रटू का question है एक जोगर जो है कुछ डिस्टन्स को कुछ स्पीड पर करता है if he had moved 3 km per hour faster अगर वो 3 km per hour fast move करता तो उसे 20 minutes कम लगते है if he had moved 1 km per hour slower अगर वो 1 km per hour slower चलता तो उसे 10 minutes जाता लगते है तो इसने आपको नहीं लगता है इसने पहले जैसी 2 situation दे दी एक तो ये situation दे दी पहले की तरह है और एक यह situation दे दी, उसने दो situation दे दिया над कि speed में plus 3 हो तो time में minus 20 minute होगा, speed में minus 1 हो, तो time में plus 10 होगा, ऐसी-ऐसी 2 situation दे दीया पहले एक ही देता था इसे speed में इतना plus हो तो time में इतना minus होगा और यह distance है लो निकालो, यहाँ पर distance नहीं बताया तो कोई दिक्कत नहीं है वैसी ही दो situation दे दी उसी formula को दो बार यूज़ कर लेंगे दे को अभी यूज़ करते हैं तो मैंने distance को माल लिया D क्यों माल लिया सर क्योंकि उसने बताया नहीं उसने बताया नहीं तो पहले वाली situation को लिकरा हूँ distance is equal to क्या है जी? S यह बोल रहे हैं अगर मैंने normal उसकी speed है समाल लिया बोल रहे हैं अगर वो 3 km पर हार faster जाता S प्लस 3 तो यहां पर आएगा 3 तो time कितना उसको कम लगता? 20 मिनट कम मैं गंटों में कर रहा हूँ 20 पटे 60 या नहीं के एक उटे 3 इसी distance को मैं दूसरी situation से compare कर रहा हूँ क्योंकि बात तो semi distance क्यों रही है न? उसी distance को वो 1 km पर हार slower speed से 10 मिनट ज्यादा में करता उसी की बात वरी है तो इसी के इसी कुल्ट में लिख दिया यहां पर कौन-कौन सी 2 speed है एक km पर हार कम की जारी है तो S into S minus 1 divided by 1 और 10 मिनट यानि की 10 बटे 60 एक बटे 60 तो यहां पर इसकी value हमें नहीं मिली लेकिन इन दोनों को हम compare करके यहां पर कितने variable है मुझे बताओगे जरा सर यहां पर तो एक ही variable है S की value आ जाएगी जैसे ही S की value आई इस S की value को यहां पर रखो distance आ गया यहां पर रखो distance आ ठीक काटा पी टिक कर दो शुरूँ देखो S से S कट गया और तीन दूनीच से है तो यहां पर क्या है just मैं आपको अलग से लिख कर दिखा रहा हूं था कि आपको साफ साफ दिख जाए और वाइस हमें exam में लिखने की जरूद नहीं है यहां पर तीन बच गया यहां पर दो आप cross multiply भी कर सकते हो लेकिन ऐसी situation में कभी भी cross multiply करने की जरूद नहीं होती बहुत बार हम ऐसी situation में आ चुके है ना उपर वाली values में कितने का फरेक है यह तो S से 3 ज्याद है यह S से 1 कम है सर 4 का फरेक है एक तो S से 1 कम है 1 S से 3 ज्याद है चर का फरेक है नीचे वाली values में कितने फरेक है एक का प्यों नहीं इसको 4 बना दिया जाए 4 तीये 12 चर दुनी 8 यानि कि S minus 1 की value 8 है यानि कि S की value 9 है या तो S की value यहां से निकालो S plus 3 की value 12 है यानि कि S की value निकलो कहीं से भी निकली जी हाँ सेत निकल की उसको यहAR तो इस डि बेक के अंदर रख दो क्योकि this दिबाइस इकल टु डि यह इस डि बेक के अंदर रख दो क्यों क्योकि this दिबाइस इकल टु also d तो मैं यहाँ पर रख दे रहाँ d is equal to वो डिस्टैंस पूसता है से रक्राइशन एसकी वैल्यू 9 है 9 into 9 plus 3 12 divided by 3 9 1 बटे 3 फिक है भाई happy तो 3 थी है 9 12 12 will be the answer अब ऐसे ही equation को करने के लिए तयार हो कि ने खुद personally कम से कम टाइम में ये लो फिर रगड दो अब लेकिन इतनी स्पीड में नहीं रगड़ना की गलत हो जाए आप ही रगड़े जाओ ठीक है करो ये कार ट्रेवल्स फ्रॉम पी टू क्यू अट इकॉंस्टन स्पीड ओके जी इफ इट्स स्पीड वर इंक्रीस बाई अगर हम इसकी स्पीड को दस क्वेंटर कॉब्स पर आर बढ़ा दें यme कि प्लश 10 कर दें तो टैम जो वो माईनस वन हो जाएगा एक घंटा कम लेगी ये तो एक हैसूसन बता दी इसने नहीं स्पीड को प्लस 20 कर दें तो time minus बना हो जाएगा it would have taken further 45 minutes lesser if the speed was decreased by 10 km पर अगर हम इसकी speed को और देखो यह क्या बोल रहे है statement को समझने की कोशिस करिए का यहां पर exactly वैसी statement नहीं है जो पिसले equation में थी यह बोल रहे है कि एक time p से q तक एक constant distance है उसको travel करने के लिए एक speed पर travel करती है अगर मैं इसकी speed को 10 km परार बढ़ा दूँ तो इसको एक घंटा कम लगता है तो लेकिन अगर इसकी speed को और 10 km बढ़ा दूँ यहां कि यहां पर जो बढ़ा दी है उसके comparison में और 10 km बढ़ा दूँ तो इसको 15 minutes और कम लगे ठीक तो ठीक है इसे दो situation है तो करते हैं उसी formula से d is equal to पहली situation में क्या क्या मान लिया मैंने इसकी normal speed s है तो यह बोले अगर मैं 10 बढ़ा दू speed को s plus 10 यह 2 speed होगी s और s plus 10 दोनों का difference 10 तो time कितना है एक गंटा एक अब दूसरी situation क्या बोली इन्होंने यह बोला है मैं फिर से explain कर रहा हूं कि speed को मैं 10 बढ़ा दू तो यह गंटा कम लग रहा है अब मैं speed को 10 और बढ़ा दू यहनि कि normal speed s है तो अब हम जा रहे है s plus 20 की speed पर यह लिख कर वैसे तो आप समझ गये होंगे वह टेकादे वच्चे नहीं समझेंगे लिख कर समझा देता हूं यह बोल रहा है कि अगर s की speed पर यह जा रही है तो इसको कुछ time लग रहा होगा t आप बलोगे जी हाँ अगर मैं speed को 10 बढ़ा दू तो इसको time लगेगा t plus 1 अगर इसकी speed को 10 और बढ़ा दू यहनि कि s plus 20 कर दू तो time और कम लगेगा speed को 10 और बढ़ा दिया तो time और कम लगेगा यहनि कि t minus 1 minus 3 4 यह 45 मिनट है मैंने घंटे में वदल के लिखती तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे यहाँ पर आप लिखोगे 20 और time पहले वाली situation पहले speed s थी अब speed 20 है पहले time t था अब time क्या है यह इतना कम लग रहा है तो आप क्या लिखोगे time के बीज में delta डिफरेंस लिखना होता है तो आप यह लिखोगे 7 by 4 1 और 3 by 4 दोनों का सम 7 by 4 या तो आप ऐसे कर सकते हो इसको या फिर एक और बात बताओं आप ऐसे तो करी सकते हो एक और के साथ equate कर सकते हो अगर आप मालों ऐसे ना लिखना चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो मैंने अब की बार यह जो तीसरी situation बनाई है यह इन दोनों के comparison से बनाई है आप बोलोगे जी हाँ सर आप इन दोनों के comparison से ही बना सकते हो कि s प्लस 10 एक speed है एक speed s प्लस 20 है यह और यह दोनों के बीच में 10 का gap है मैं अब की बार compare कर रहा हूँ कि s प्लस 10 की जो speed थी अगर उसके comparison में हम s प्लस 20 की speed से चले तो speeds का difference तो 10 का आ गया तो time का difference 45 minutes का होता है यानि कि 3 by 4 तो आप ऐसे भी कर शकते हो इन दो को compare कर लो इन दो को कर लो इन दो को कर लो कैसे भी कर लो उतरा जाएगा समझ गे अब मैं किनी भी 2 को करके कर दूँ है बाई अब करके कर दूँ distance is equal to अगर मैं s की speed के comparison में s प्लस 10 से चलता हूँ gap तो 10 का ही तो time के बीच में एक गंटे का फरकाता है अगर उसी distance को मैं s प्लस 10 की speed के comparison में s प्लस 20 से चलता हूँ तो अगर यहाँ पर s प्लस 10 और s प्लस 20 की 2 speeds है तो इन दो speeds के बीच का गया पाएगा और इन ही 2 speed के बीच का time आएगा कि इस time इस speed से जब वो चलता है और इस speed से जो चलता है तो time के बीच में कितना फरकाता है तो तो सिरफ 45 minute का आता है तो यहाँ पर आप सिरफ 3 by 4 लिख सकते हो समझे है same distance को अगर इस speed पर travel करूँ इस speed पर travel करूँ तो speed के बीच का फरक तो नहीं चलिक रहे हैं इन दोनों speed का ठीक है इन दोनों speed पर चलने में जो time का गया पर रहा है और डेल्टा टी वह हम यहाँ पर लिख रहे है अब कर दूं वाई सोल मैंने दुबारा लिखा तो इसलिए था कि मैं 3 बटे 4 को इधर ल लाऊंगा थोड़ी देर पहले मैंने आपको कराया था s बटे 3 is equal to यहाँ पर है s प्लस 20 बटे में 4 इन दोनों में कितने का फरक है आप बोलोगे सर 20 का तो नीचे भी 20 का फरक कर दो भाई दोनों को कर दो 20 गुना 20 ती है 60 20 हो कैसी आ गई है s की value स अगर 60 है तो s प्लस 20 80 है देखो s की value आगई 60 जैसे यह s की value आगई तो distance की value निकाल लो यहाँ पर s की value पूट करते ही d आ जाएगा तो d is equal to s की value है 60 60 into 60 प्लस 10 70 पटे में 10 जीरो जीरो 420 किलामेटर है की नहीं है है की नहीं है ठीक है clear तो उमीद है कि अब आप इस तरह के सारे questions को दुआ धार कर देंगा आपके exam के अंदर इन equations को बस इसी type की question आ सकते हैं इस concept के वपर इनको बार बार जब आप practice करोगे मैंने आपके कितना content दे दिया आपके लिए course के अंदर कि आपको एक भी question बाहर से नहीं करनी देखो कोई भी content तभी useful होगा जब उसको repeat किया जाएगा आप कभी भी यह मत सोचना जिंदगी में कि किसी एक चीज़ को मैं एक बार पढ़ लूँगा और वो मेरे काम क्यों जाएगी नहीं होई नहीं सकती मानी नहीं सकता मैं और वो भी आप stress के अंदर आके उसको काम में ले लो stress क्यों sir exam में stress होता है time एक given time के अंदर हमें perform करना होता है एक बार करके stress के अंदर आप उससी को useful बना लो होई नहीं सकता तो अगर आप बोलोगे मैं over content से पढ़ रहा हूँ इतना content प इसलिए मैंने content कोई इतना रखा कि practice भी हो जाए सीख भी लें एक भी equation बाहर से ना आए enough practice भी हो जाए कि बच्चा इसी को repeat करता रहे इसी को repeat करता रहे जितनी बार repeat करेगा उसकी rank बढ़ती रहेगी उसकी rank बढ़ती रहेगी उसको बढ़िया post मिलती रहेग एक्साम के अं corrections को करने के जुरूद नहीं को रगड़ दो ठीका जी नए equation mock test के अंदर ही करना अगर mock test के अंदर को equation आपसे नहीं हो रहा है तो यह मत सोचना क्यूश टाइप के question करने ना इन्हीं question कि यह को repetition क्योंकि concept भी उतना clear नहीं होगा कि उस question को आप तोड़ पाओ ठीक है अगली व वीडियो के अंदर बहुत-बहुत स्वागत है हम time and distance के अगले concept के तरफ बढ़ चुके हैं तो हमेशा की तरह अपना pen, notebook, अपनी पूरी attention, attention या focus यह एक physical चीज नहीं है तो इसको क्या है उत्रा measure नहीं कर पाते student लेकिन अगर आप 70% 60% attention के साथ lecture देखोगे और एक दूसरा अपनी 100% attention के साथ lecture देख रहा है तो time आप दोनों का उतना ही लगा उतनी आप दोनों की energy लगी लेकिन उसको ज्यादा फायदा हो गया उसी तुरान तो अपनी 100% attention के साथ देखने है ठीक है जब आप काम कर रहे हो तो बाकी चीजों से ध्यान हटा कर पूरा ध्यान यहाँ बड़िया पोस्चर में ठीक है स्यारी करने का तरीका समझ में आ गया पूरा ध्यान लगाते है ठीक है तो pen notebook यहीं कि अपनी physical चीज़े और mental चीज़े अटेंशन अपनी लेकर यहाँ पर आजा ठीक है अपना environment सेट कर लो अच्छे से table कुर्शी पर बैठो तो अभी हम करने वाले हैं जी average speed बहुत ही आसान बहुत ही प्यारा सा concept है मज़ेदार तरीके से हम इसको करेंगे इसके जो difficult difficult question है उनको भी कुछ सेकिंड में हमने पटाएंगे बड़ीया तरीक है ठीक है स्टार्ट कर दे concept lecture five तो average speed का concept क्या है मैं आपको बताता हूं जैसे माल लो आपने इस जर्नी है 200 किलमेटर 500 किलमेटर 500 किलमेटर बड़ी जर्नी है तो क्या होता है ऐसा तो नहीं होता ना कि मैं 50 किलमेटर परार की speed से गया और लगाता रहा उसी speed से चलता रहा कभी आपका विकल तेज होता है कभी कोई तगड़ा सा गाना लग जाए तो उसकी धुन में accelerator पर प पाने पीने की तो माल लीजिए 30 किलमेटर का stretches हो है वो आपने 30 किलमेटर परार से कवर किया अब पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक जा रहे है तो उसके बाद अगला जो 50 किलमेटर का distance है वो आपने 25 किलमेटर परार की speed से तै किया और फिर आपने कह किया आप उसके बाद ठक गए कि यार भोड टाइम हो गया आपने एक घंटे का रेस्ट लिया या फिर माल लो बीच में किसी दोस्त का घर पड़ता है अब उसके घर गए उसे बातचीत की खाना वाना खाया और फिर आगे की जरनी आपने continue की और बाकी की जो 60 किलमेटर की जरनी है वो आप जब A से चले थे तो B पर एक बंदा था आपने B को बोला था कि भाई मा आ रहा हूं मेरा वेट कर तो B को तो पता नहीं बीच में रेस्ट लिया है स्पीड तेज करी है स्पीड बंदी करी है क्या करी है उसको तो कुछ पता नहीं तो B क्या देखेगा B को ये पता है कि मेरे से इतनी दूर है वो बंदा मेरे से इतनी दूर है इतने किलमेटर दूर है 30 KM प्लस 50 KM प्लस 60 KM मालो B पर बंदा खड़ा है तो अगर B पर खड़े बंदे से आपकी speed निकालने को बोला जाए तो वो क्या बोलेगा कि भी हाठ Total 140 वो ये बोलेगा कि 140 किलोमेटर कवर करने में स्पीड क्या होती है स्पीड होती है जी दिस्टेंस अपॉन टाइम 140 किलोमेटर कवर करने में इस बंदे ने कितना टाइम लिया 30 किलोमेटर 30 की स्पीड से कवर किये तो क्या हुआ यहां से लेकर यहां तक जाने के बीच में आपने जो भी टाइम खराब किया है नेट यह देखा जाएगा कि टोटल कितना टाइम लगा और शाठ किलोमेटर बीस की स्पीड से ट्रैवल किया तो बीस तिये साथ यहां पर लगे तीन घंटे तो तीन और एक च्य याने कि 20 किलोमेटर पर आर आपकी स्पीड निकली है इसी को हम बोलते हैं एवरेज स्पीड सर इसको एवरेज स्पीड क्यों बोलते हैं कि आपकी एवरेज स्पीड इतनी निकली है कभी आप मंदे पड़े कभी आप तेज हुए कभी आपने रेश्ट लिया ओवरॉल 140 किल करने में 7 गंटे लगे हैं तो आपकी average speed ये निकलिए कि आपने हर गंटे में 20 किलम्टर का distance travel किया है ओने आवरेज आपने बीच में अपनी speed उपर नीचे की लेकिन अगर एक दूसरा बंदा 20 किलम्टर पर आर की speed से चलता है तो यहां से लेकर यहां तक वो आपके साथ ही पहुंचेगा अगर वो आपके साथ चला है तो फिर average speed क्या होती है कि total journey कितनी कवर की और चाहे कैसे भी करके उस journey के अंदर time कितना लगा तो distance यह use होएगा total distance traveled total time taken तो distance by time is equal to speed that will be average speed average speed का formula बताऊँ फिर आगे तो question आ जाएंगे न average speed का formula हो जाएगा जी ओसत गती इसको हिंदी वाले लिखेंगे total distance traveled full तय की गई दूरी बटे में total time एक तर फुल लिया गया समय clear है जी बिल्कुल simple सी बात है इसमें कोई rocket science है नहीं बहुत ज़्यदा difficult नहीं है बिल्कुल common sense वाली बात है कि इतने distance को इतने time में cover किया है तो भाई average speed इतनी निकले है इस बंदे की इस जरनी की है ठीक है ओके जी ठीक है तब questions को रगणना start करें इसी knowledge के base पर हम questions को रगणना start कर सकते हैं और यहाँ पर बहुत सारे questions practice करवाऊंगा इस concept के बहुत सारे questions आते हैं ठीक है और इसी लिए करवाऊंगा क्योंकि काफी frequently वो आते हैं ताकि आपकी practice हो जाए ठीक है 800 km by ship at 40 km per hour 500 km by aeroplane at 400 km per hour 100 km by car at 50 km per hour what is the average speed average speed का तो आपको पता है average speed क्या होते है total distance इसको अभी ऐसे लिखेंगे हम ऐसे लिख लिखेंगे average speed total distance traveled upon total time taken ठीक है total distance कितना है भाहिस आपका तो यहाँ पर अलग से लिखेंगे लेते हैं 600 km उन्होंने 80 की speed से travel किया मैं आपको format बता रहा हूँ कि आप कैसे लिख सकते हो एक्जाम में अगर इसी जीसको आप लिख कर करना चाहो तो ठीक है आप यहीं पर उपर मैंने क्या लिखा है उपर मैंने distance लिखा है नीचे मैंने speed लिखेंगे तो distance बटे में speed is equal to time लिख पाओगे उपर distance से लिख लिख वहां से भी कर शकते हो कोई मुश्किल नहीं है 500 किलोमेटर 400 किलोमेटर परार की speed से और 100 किलोमेटर 50 की speed से तो total distance कितना है भाई 800, 600, 1400, 1500, 1500, 2000, 2000 किलोमेटर कवर करने में इसने कितना time लगा दिया 20 ती है 60, sorry 20 किस से मैं काट्वी इसको, 80 से दो कटने रहा, 0 से 0 गई, ठीक है, चार्श से कटेगा, 15 बुटे दो, 7.5 आर्श प्लस, 20 आर्श, प्लस, 1.25 आर्श, प्लस, 2 आर्श, इन सब को जोड़ते हैं, 20 और दो 22, 22 और 38, 30.75, तो 30.75 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 33 बाई 4, जी हाँ, 123 बटे च्यार, जी हाँ, 123 बटे में च्यार, जो कि उपर चला जाएगा, this is your answer यहाँ पर 2 के बटे में, 123 है, यह तो डेफिनेटली आने वाले हैं नहीं, ठीक है, 123 से कटे गा नहीं, अभी देख लेते हैं, क्या आएगा, 8000, बटे में, 123, 123 पर ही, कितने पर जाएगा, 6 पर जाएगा, यह तो शूर है, कितने हो जाएगा, 6 से, 720 और 18, 738, और यहाँ पर जाएगा, तो 62, 6,2, 0, हाँ, पंजे पर जा रहा है, पंजे पर जाएगा, पांच पांच पर जाएगा, क्लीर है, समझ में आगी बात, इस तरह के एक्क्वेशन को आगे से एंडल कर लोगे, टोटल डिस्टेंस, बटे में टोटल टाइम, यह बताओ, एक ट्रेन ने इतना डिस्टेंस दो दिन और आट गंटे में कर ट्रेवल किया, तो दो दिन का क्या मतलब है, इस फोटी एट आर्श, 24 गंटे होते हैं एक दिन में, तो अड़तालीस गंटे और आट गंटे, प्रोटल फिफ्टी सिक्स आर्श में, ठीक, इफ इट कवर्स, 1440 क किलमटर के लिए, इसने चौझा क्रूब किया, शोलास वाट किलमटर इसने कुलमटर किया शेक्ट दे वाले दिन, एको पहले दिन, इतना ट्रैवल किया, दूसरे दिन, इतना ट्रैवल किया, इसने टोटल लिए हैं, दो दिन आट गंटे, तो जो र ri-meaning पार्ट किया है, वो है आठ गंटे का, दो दिन हो चुके हैं, तो by how much does the average speed of the train for the remaining part, यहनि कि 8 गंटे के लिए जो average speed है, remaining part of the जरनी, बख्की के जो 8 गंटे बचे हैं, उसके लिए जो average speed है, वो entire जरनी की average speed से कितने से differ करती है, तो मैं एक तो remaining part की average speed है, और एक entire जरनी की average speed है, इन दोनों को कर लेते हैं, compare, entire जरनी में total कितना distance travel किया गया है, 3584, बटे में 56, सर्फ 56 कहां से आया, दो दिन, दो दिन के अंदर होएंगे, 24 दुनिय अड़तालिस, 48 hours और 8, 48 plus 8, 56, कार्ट पीट के देख लेते हैं, या फिर बाद में कार्ट पिलते हैंगे, यहां भी देख लेते हैं भी, पहले दो दिन के अंदर उसने इतनी जरनी travel की, तो total यह जरनी कितनी होगी, अभी देख लेते हैं, 1400 और 1600, 3000, 3000, 3000, 3000, 3000 को उसमें से घटाना है, तो 3584 में से 3000 घटा दिया, तो बचके 584, 48 और घटाना है, तो ऐसी घटा लेता हूं, मैं 48, 12 में से 8 गेचे, ठीक हैसी, और या फिर एक काम करते हैं, दोनों के अंदर 2 जोड देते हैं, 2 और 2, जोड सकते हैं, डिफरेंस तो उतना ही रहेगा, तो 3586 में से 50 घटाऊंगा, तो एजी रहेगा, 3586 में से 50 घटाएंगे, तो तो जा चुका है, 586 में से 50 आठ, 8, 8, 48, 27, 56, यह तो रिमेनिंग पार्ट अफ तजरनी के लिए है, 8, 27, 57, 8, 4, 32, 8, 4, 32, 8, 8, 8, 4, 6, 7, 7, 2, 40, 7, 4, 28, यह एंटायर जरनी के लिए हैं, तो इन्होंने क्या बोला था, by how much the average speed of the train for the remaining part of the जरनी, जो रिमेनिंग पार्ट की स्पीड है, वो एंटायर जरन इसे कितने डिफर करती है, तो मैं इसकी स्पीड को देखूँगा, कि यह उससे कितना डिफर करती है, तीन ज्यादा है यह, तो 3 more, दिवत्चो को यह लगेगा, यह 3 less भी तो है, यह उससे कितना डिफर करती है, यह उससे 3 more है, अगर मैं पूस्ता एंटायर जरनी की कितना करती है, तो यह उससे 3 less, उसकी स्टेटमेंट को समझ रहना तुम, ठीक है, अग्या बढ़ जाओ, यह बताओ, यह बताओ, प्रो एक बाट रहे, a man completed a certain journey by car, if he covered 30% of the distance at the speed of 20 km per hour, 60% of the distance at 40 km per hour, and remaining distance at 10 km per hour, यहाँ पर तो उसने exact distance बताया नहीं, exact distance नहीं बताया, और उसके बाद फिर भी उसने answer पूस लिया, answer में भी cannot say नहीं है, actual में उसने बताया गया, आपको 30% of the distance, 60% of the distance, इससे हमें क्या बता लगता है, इससे हमें actual distance नहीं बता लगता, लेकिन हमें सिर्फ इतना बता लगता है, कि 30% distance को उसने कितनी speed से cover किया है जी 20, 60% of the distance उसने कितनी speed से cover किया है 40, 60 और 30, 90% distance हो गया, 10% distance को उसने कितनी speed से cover किया है 10, उसने percentage बताया है, इससे पता क्या लगता है, मैं ये पूछना चाहरू exact distance पता लगता है नहीं, जब तक वो total distance नहीं बता देगा, exact तब तक आप उसका percentage निकाल नहीं पाओगे तो आपको सिरफ comparison percentage क्या है? A way of comparison, fraction क्या है? A way of comparison, ratio क्या है? A way of comparison उसने आपको सिरफ comparison बताया है किसका यह जो अलग-लग टुकडे हैं कि यहाँ पर जितना भी distance travel किया उसे 6 गुना यहाँ पर किया, यहाँ पर जितना भी किया, उसे 2 गुना यहाँ पर किया, यहाँ पर जितना भी किया, उसे 3 गुना यहाँ पर किया आपको सिरफ comparison दिया है, कि कि इतने distance को, लग कि इस distance के comparison में, 10 km पर आल वाले distance के comparison में, 30 km पर आल वाला कितना है या फिर और डारकली आपको रेशो भी बता सकता था कि 3 is to 6 is to 1 तो याने कि मैं कहना यह जा रहा हूँ कि भाई जब आपको average speed निकालनी है अगर आपको average अगर आपको exact distance नहीं दिया तो भी आप निकाल सकते हो हमें सिरफ ratio चीए होता है कि 20 km की speed से कितना distance, 40 की से कितना सिरफ इन हिस्सों का ratio चीए होता है हमें exact distance की ज़रूरत नहीं होती हम ratio से भी निकाल लेंगे होती simple चीए लियर है तो यहाँ पर आप इनके distance को 30, 60 और 40 भी मान सकते हो यह फिर इसी ratio के अंदर कुछ भी मान लो कोई आपको रोकने वाला नि चाहे आप इन सब को double कर दो इन सब को triple कर दो इन सब को 5 गुना कर दो, 20 गुना कर दो answer गलत नहीं होएगा बस calculation कम ज्यादा हो जाएगा हम कैसा करेंगे, हम ऐसा करेंगे जिसमें calculation सबसे कम हो तो calculation कम कब होएगी जब fraction नहीं बनेंगे करने को हम इसको भी कर सकते हैं भी आप solve करोगे easily answer आजाएगा जिस्ट मैं आपको कुछ समझाना चाहरा हूँ देखो, उपर क्या है, उपर है distance निचे क्या है, निचे है speed हमेशा distance को उपर लिखना है, speed को निचे लिखना है, आपने आगे से आदर डाल लोगे से, ठीक है विकोज हमें average speed निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, total distance upon total time, total distance तो आप लिख दोगे धडलने से इनको जोड के लेकिन total time लिखने के लिए आपको distance upon speed time निकालना पड़ेगा उसके लिए, उपर वाला अगर निचे वाले से divide हो जाएगा तो हमारे लिए अच्छा रहेगा यहाँ पर क्या करूं, यह divide क्यो नहीं हो रहा क्या मैं इन सब को double कर दूं 30 को double कर दूंगा, 60 divide हो जाएगा, 60 को double कर दूंगा 20 तो डिवाइड हो जाएगा यहाँ पर तो कोई प्रावलों ऐसे भी नहीं है तो आप इन सब को double भी कर सकते हो जैसे 30 की जगा मैंने ले लिया 60 यूनिट 120 यूनिट और यह ले लिया 20 यूनिट फिर double सब को करना पड़ेगा करोगे तो रेशियो के अंदर तो total distance कितना जाएगा percentage के अंदर total 100 होता है मैं सब को double कर चुका तो total 200 हो जाएगा अब यहाँ पर कितना time लगेगा यहाँ पर देखो भाई 60 बटे 20, 3, 40 ती 120, 10 तूनि 20, 3 और 36 और 28 ठीक है तो 25 आठे 200 होता है 25 किलोमेटर पर आठाए तो यहाँ पर तो बिना double के भी काम चल रहा था मुझे पता है इस question के अंदर calculation कैसी यहाँ पर point five आएगा यहाँ पर point five आएगा काम चल जाएगा लेकिन हर एक question में ऐसे चलेगा नहीं आपको पता होना चाहिए मैं कितने से multiply करूँ उसकी काफी सारी practice करें ठीक है तो यह बात दिमाग में बैठा लो कि भाई actual distance matter नहीं करता सिर्फ ratio matter करता है अलग-अलग speed पर travel किये गए जो parts उनका ratio कहा that's it वो नहीं change होने देना बस ठीक है question करोगे फिर करोगे नहीं तो और क्या करोगे कहाँ जाओगे क्या option आपके पास बताओ वन थर्ड ओफ जर्नी is covered at the rate of 40 km per hour तो मैं क्या करूंगा यह वन थर्ड जर्नी मैं total distance को कुछ अपनी मर्जी है तो मैं ऐसा आज्यूम कर लूँ जो तीन से भाग होता हो आप बोलोगे जी हाँ सर आप तो बहुत इंटालिजेंग थैंक्स ठीक वन फोर्थ at the rate of 35 km per hour तो distance को ऐसा ज्यूम कर लूँ कि च्यार से डिवाइड होता हो जी हाँ सर तीन और च्यार से डिवाइड होता हो और बाक्य का remaining हो गया तो यहने कि तीन और च्यार का LCM 12 माल लू लेकिन एक और बात है सर क्या कि distance तो मैं माल लूँगा लेकिन उसके बा इस लिखने की जरूद नहीं है आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ कि by default उपर distance लिखा करो निचे speed तक distance by speed आप time निकल तो total distance को मैंने आज्यूम कर लिया वाई सब 12 total को कितना आज्यूम कर लिया 12 मन ही मन में तो 1 third 12 का 1 third क्या है च्यार यूनिट च्यार यूनिट को कि कितनी speed पर कवर किया है उसने 40 वन फोर्थ 12 का वन फोर्थ तीन उनिट को कितने की speed पर कवर किया 35 एक्चुल आए हुए equation कर रहा हूँ यह ऐसी अजीव सी calculation कोई दिकत नहीं है हम इंडल करेंगे तो 4 और 3 7 उनिट हो गए बचके 12 में से 7 गए 5 बागी के 5 उनिट को उनिट क इस distance को speed से divide करूंगा तो यह देखो 1 by 10 3 by 35 यह problem आ रही है यह problem हमने solve करनी है ठीक तो यह कैसे 1 फोर्थ तो यह problem कैसे solve होगी यह solve होगी आपको यह देखना पड़ेगा भाई कि यहाँ पर problem क्या रही है इस उपर वाले को मैं किस से गुणा करूता की गुणा हो जाए 10 से उ उपर एक 10 की कमी है ठीक है यहाँ पर उपर किसी इस की कमी है उपर यहाँ पर पूरे के पूरे 35 की कमी है अगर पूरा 35 लेकिन 10 तो मैं यहाँ पर दे रहा हूं तो मैं क्या करूँगा मैं total distance को गुणा कर रहा हूं दस गुणा करना पड़ेगा मुझे agree divide कराना है तो आप इसको मैंने बैलेंस कर दिया ना जैसे ही टोटल डिस्टेंस को मैं 10 गुना करूँगा तो सारी चीज़े 10 गुना हो जाएगा तो लेकिन मैं एक बार जश्ट देख लूँ मुझे कितना गुना करना पड़ रहा है फिर मैं करूँगा इन सब को तरे तो यहां पर 35 के अंदर 5 और 7 होता है दिरे दिरे इसकी काफी फास्ट प्रेक्टिस हो जाए कि टेंसनी लेनी तो टोटल डिस्टेंस को साथ गुना करना पड़ेगा तकि यह महाश्य मान जाए सत्तर गुना उजाएगा ना टॉटल 10 और 7 और ठीक है यहां पर 5 समय ओर नो गुना और करना पड़े गा फोर है तो टोटल डिस्टेंस को इतने गुना करना पड़ेगा 630 अपिर के एroe है लूए लें area अब बाक्की का रश्ण वन तो टोटल डिस्टन्स अब मुझे निकालना है जि टोटल टाइम तो टोटल डिस्टन्स को मैं इतने गुणा कर चुका हूँ ऐसे 10 गुणा 7 गुणा 9 ऐसे लिख लो यहाँ पर अब इन से काटते रहो जब आप इससे काट ओगे देखो यह एक्चुल में 4 नहीं है तो मैं 35 से काटूंगा तो देखो क्या क्या कट जाएगा यह है 3 10 7 9 यह है तो 70 को अगर मैं काटूंगा 35 से तो दो अपर जाएगा तो 3 दूनी 6 निम में 4 अगर आप किसी और तरीके से इस क्वेशन को करोगे तो उसकिल पढ़ जाएगा आपको ठीक है 9 और 10 90 बनाते हैं 45 से काटूंगा तो 45 दूनी 90 तो 5 दूनी 10 साते 70 टोटल 70 गंटे लग जाएगा तो देखो तो तो टोटल कितना हो जाएगा जी 7 और 5 12 और 18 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 तो फोस आना ही था सिर्फ उपर वाले को देखकर हम सबाब देंगे यूनिट डिजिट भी देखते हैं चेक कर सकते कि नहीं 0 है चोदा पूच्छा आ रहा रहा है तो यही होएगा इस जीरो के अलावा एंड में 6 आ रहा है सादूनी 14 जीरो में 36 और जीरो ते एक में यह है 7560 MTS के अंदर पूचा गया एक्वेशन है ठीक है समझ मैं आगी बात अगर यह समझ लिया तो बाकी सब्सक्राइब अलवा होगा आपके लिए आगे लेकिन प्रैक्टिस है नफ करेंगे उसने 1 फिफ्ट बोला 5 से डिविजिबल चीए बची कुछी तो ठीक है बची कुछी तो 5 और चेहर 20 से डिविजिबल चीए ठीक है मैंने मन ही मन में 20 मान लिया दिख रहा है मेरे 1 में 20 ठीक है तो 20 का 1-5 उपर में लिखूंगा डिस्टन्स धिरे-दिरे डी और एस लिखने की आदत छोड़ देना By default उपर में लिखूंगा डिस्टन्स तो 20 का 1-5 यहने की 4 यूनिट कितने की स्पीड से 30 की स्पीड से 1-4 बीस का 1-4 पांच यूनिट 25 की स्पीड से 5 और 4 नो यूनिट हो गए 20 में नो गए 11 यूनिट कितने की स्पीड से 30 की स्पीड अब बहु गोशिक की अब बोलोगे पुर्टिश्ट अभी बता देते हो चलिख से 30 की आवरेस स्पीड है मेरेWow ऐ यहां पर यहां पर उपर अगर एक 15 हो जाता है तो बात ही अलग थी तो टोटल डिस्टन्स को पंद्रा गुणा कर दिया है यहां पर पूछूंगा पंद्रा गुणा कर चुका हूं अब तक तो यहां पर भी पंद्रा गुणा किया होएगा तो यहां पर तो एक पांच की कमी इतना एक और पांच हो जाता है तो 25 यहां पर कोई प्रोब्लम नहीं है पंद्रा गुणा कर चुका हूँ नीचे 60 है एक च्यार गुणा और गर दू तो क्या ही दिखता है पंद्रा और च्यार शाट सब कुछ हो जाएगा तो पूरे डिस्टेंस को मेरे भाई 60 गुणा किया ह अभी आप तुरंद सोल करोगे देखो कैसे अगर मैं 30 से काटूंगा तो च्यार इंटू 60 काटना है तो 30 दूनी 60 दो चोके 8 आठ गुंते लगेंगे प्लस 25 से काटूंगा तो 2-5 काटने है एक 5 मैंने यहां से काट दिया एक 5 यहां से 12 बच गए 12 बच गए 25 का मुलब 25 एक 5 यहां से साट से काटूंगा तो 60 साट गया 11 तो 12 और 8 20 और 11 31 तो यह मैं कल्कूलेटिक वेस्टन लाया हूं उठा के आवरे स्पीड के यह मैं सोचना है नॉर्मल क्वेस्टन है इस सारे क्वेस्टन से कल्कूलेटिक उठा के लाया हूं कि आपको मैं इनको हैंडल करना शिखा हो गए बहुत का मज्यूम करना पड़ता है अच्छा तो इसने दसमलव तक पूछ लिया बहुत बड़ी होगा है ठीक है तो 15 चोके 60 त्रे हो गया 1200 बटे में 31 यह लगबग या फिर लगबग भी क्यों बोलने हम एक्जेक्ट इसका प्लेस देखते हैं कि अगर मैं इसको 1200 सो बटे में 30 कर दूं यह तो एक्जेक्ट उत्र है यह मैंने अप्रोक्सिमेट कर रखा है तो हमारा उत्तर जो है वो क्या होगा दिस इस नीचे वाले को हमारा उत्तर जो है that is less than this मैंने डिनोमिनेटर को घटाया है तो overall बड़ी हो जाएगी तो हमारा उत्तर इस less than 40 कर रहा है कर 40 से नीचे यह भी है आपको पता है कि इतना कम नहीं है यह तो बहुत ज्यादा ही कम हो गए 40 से अगर उसके बाद भी आप एक्जेक्ट जाना चाहरे हो तो इससे आपको इसको डिवाइट करना अपने एक्जेक्ट अपना क्वेस्टन है CHSL का अपके लियर है कि यह एक तो मैं पानी पी रहा हूं यह करो तब तर विना वीडियो को पॉस्ट करके करो पानी पीने में टाइम लूंगा माराम से बाट हां जी क्या स्टेटर्स है हो गया एक आर कवर्स वन फिफ्ट अव डिस्टन्स फ्रोम में टू बी अटेट क्लामडर पर आर वन फिफ्ट वन टैंथ दिस्टन्स और रिमेनिंग तो पांच और दस से दिवाइड होने वाला नमबर दस मैंने टोटल दिस्टन्स को दस माल लिया ठीकर तो दस का वन फिफ्ट याने की दो उनित अब मैं डिस्टन्स और स्पीड नहीं लिक रहा ठीकर दो उनित इस्टन्स उसने आठ की स्पीड से किया और one tenth of the distance यानि कि एक unit distance उसने 25 की speed से किया दो और एक तीन हो गए साथ unit distance उसने 20 की speed से किया clear है सी okay find the average speed of the ulcer निए average speed निकाल नहीं तो average speed होती है total distance upon total time total distance हम 10 मान चुके हैं ठीक है हम time निकाल रहे है time निकालने में अगर हमें कोई problem होगी तो हम total distance को गुणा करेंगे देखो यहां के हिसाब से तो मैं च्यार गुणा करना चाहरा हूँ यहां की problem sol हो जाए ठीक है यहां के हिसाब से मैं 25 गुणा करना चाहरा हूँ यहां की problem sol हो जाएगी ठीक है और यह 25 और च्यार गुणा कर चुका हूँ तो यहां की प्रोब्लम ओलडी सोल्ड है तो बस गुणा में 100 क्रोड कर दो तोड़ दो कमर क्वेशन की तो अगर ये 200 है दो इंटू सो पत्चीस आठे दो सो पत्चीस गंटे लगे जी ठीक है ये पत्चीस ओके सो चार गंटे लगे जी एक इंटू सो दो नो डिस्टन से बीस पांजे सो पांच सते पैतिस पैतिस कंटे लगे जी तो पत्चीस और पैतिस कितने होगे जी साथ और चार चार चौसट ये कहानी है ठीक है जी जान बुझ कर एसे क्वेशन सेलेक्ट किये हैं कि आप इनके अंदर भी कमफ़टेबल हो जाए इसकी कल्कुलेशन को मैं आसान कर दू मु दूजी 16 पर 30 format में है तो अगर उत्तर इस format में है तो उत्तरिये वाला ही वाएगा तो अब कैसे बोल रहे हैं अभी बदाता हूं कैसे बोला हूं एक उपर पांच की पावर दो पांच की पावर तीन निचे दो की पावर तीन है अगर मैं इसको वो कर दूं तीन गुणा प पांच दे दूपर सर उपर तीन गुणा पांच को दे रहो क्योंकि मैं निचे भी तीन पांच देना चाह रहा हूं क्यों सर क्योंकि निचे तीन दो है अगर मैं तीन पांच दे दूंगा तो तीन जीरो बन जाएंगी ठीक है और यह है पांच की पावर छे पांच की पाव यह दिखते हैं 8 से आप डिवाइड कर सकते हो ना उपर क्या था 125 पते में 8 ही तो है यह दिखते है 158 120 पांस पते 8 और हाला कि यह यह इजी है मैं ज्यादा ओबर स्मार्ट बन गया है यह अपर यह विल की इजी है 5 by 8 आप को पादा है यह 62.5 15.625 और यह यह नॉर्मल वाला बढ़िया रहेगा यह दाओ ए परसन कवर 40 परसेंट ऑफ दा डिस्टेंस प्रोम में टू भी एट एट क्लामेटर पर आर 40 परसेंट ऑफ दा रिमें निंग पच्छे हुए का तो डिरेक्ली लिखना शाट कर दू चालीस परसेंट डिस्टेंस उसन परसेंट साट का 40 परसेंट यहने कि 24 परसेंट एट 9 कलमेटर परार शाट में से 24 गया तो बचेगा कितना 36 बचा हुआ 36 कलमेटर उसने किया 37 परसेंट आप बोल सकते हैं और 12 तो ठीक है जी तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया एवरे स्पीड निकालनी है टोटल तो 100 है परसेंटेज में डील कर रहे हैं सो ही है टोटल टाइम निकालना है कहीं पर अगर यहां पर कोई दिक्कत हो रही है नहीं यहां पर कोई दिक्कत हो रही है हाँ अगर उपर एक और तीन मिल जाता सर तो यह लो इसने खाया तुम्हें उपर एक तीन दे दिया मैंने यहां पर और आठ सत्रा और पंद्रा बत्तिस यह आपका उत्तर है ऐसे लिख करेंगे हम एकसाम धिरे धिरे मैं सिंप्लिफाई कर रहा हूं ठीक है तो ऐसे करना उसकी ओसत कती ही निकालनी थी न यह नाव कि बावनाव में बह गया हूँ उसने कुछ और बोल दिया हुए तो 75 बटे 8 देने की आठ ने में बहतर नो तीन बटे 8 किलम्टर पर आठ ओप्शिन से सीजियल टियर टू का क्वेस्टन है ठीक है जी clear है इसमें कुछ प्रेशानियों का सामना करना पड़ा calculation में नहीं करना पड़ा ठीक है तो हमने distance हजूम कितना करना है क्यों करना है वो सारे मैं साथ की साथ explain कर रहा हूँ यह बताओ के car covers 4 successive 7 km distance यह भी सीजियल टियर टू का है at speeds of 10 km per hour 20 km per hour तो उपर बताया गया है distance नीचा बताया गई है speed इसने यह बताया कि 7 km के 4 stretch 7 7 7 7 7 इसे 7 km के 4 stretch है 7 km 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 कैसे 10 km per hour 10 20 30 60 10 20 30 60 तो बताओ आपरे speed तो अब देखो distance साथ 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 है तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत है कि distance upon speed करेंगे तो 7 बटे 10, 7 बटे 20, 7 बटे 30, 7 बटे 60 इसको कौन जेलेगा और मैंने आपको क्या बताया है exact distance matter नहीं करता कितना travel किया है matter करता है सिरफ इनका ratio तो 7 किया है या 14 किया हूँ matter नहीं करता सब जगह बराबर कर रख था तो मैंने काट ही दिया साथ को इस ratio में distance travel किया है और मैं किसी से भी गुणा कर सकता हूँ मैं distance को कुछ भी मान सकता हूँ जब तक मैं इन 4 को equal मान रहा हूँ उसने 4 को equal बताया है तो मेरा दिल में आए वो वाले माननू और 4 को equal माननू तो answer नहीं बतलेगा तो मैं क्या माननूंगा बताओ को 10–20–30~! जबेगा पर 10–30्? इसाट् से डिवाइड होनेवाले माननूगा और 10–20–30–60, So why can we expect this Galaxy को 60 मान ला जाएजी, या दिक, रेक कर साट मान लें की साब साब लिख रहा है साब साब इुछ रहा है इन से डिविजिबल मानना है तो टोटल डिस्ट्स कितना हो गया है, 60 into 4, टोटल डिस्ट्स की बात कर रहा हूं, टोटल, 240, बते में टाइम, यहां पर कितना टाइम लगेगा, 6 गंटे सर, यहां पर 20-30, 3 गंटे, यहां पर 30-60, यहां पर 1, त्यां पर 32-60, पाच्चो के 20, 20 क्लम्टर पर आर, that's it, क्लियर है समझ मैं आ रहा है समझ बढ़ रही है अंडरस्टेंडिंग और यह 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 बताओ फिर यह बताओ इसी रेश्यो में होना ची आपका दिल करें वो मान तिर तो टुर्ट हो रहा है और यह डबल होता तो डिवाइड हो जाता तो डिस्टन्स को डबल मान लो आपको कौन रोक रहा है इसी रेश्यो में होना ची आपका दिल करें वो मान तेर तो टूटल डिस्टन्स कितना हो गया भी pains और 10-10 तीस टूटल टाइम कितना हो गया पाथचों की बीस यहाँ पर 4 गंटे तो से कम दस यहाँ पर 1 गंटा 5 गंटे तो speed होगी जी 6 kilometer पर आर का गलती की है boy rides his bicycle 10 kilometer at an average speed of 5 kilometer पर आर again travel 5 kilometer at an average speed of 10 kilometer ठीक मैंने दोनों का डबल कर दिया 5 तोनी 10 तोनी 20 डबल कर दिया total distance 30 हो ठीक है 5 चोक के 20, 10 से कम 10, 5 गंटे च्शह की speed ठीक तो निकाला है ठीक आप 6 मान लो कोई ना कहीं पर अप्शन टी clear है तो ये नॉर्मल क्वेस्टिन अब एंड में आपके लिए एजी होगे न पहले वो वाले करवा के अब ये बताओ ये बताओ एक्जाम में आया वाक्वेस्टिन कार ट्रेवल्स अलोंग दी फोर स्क्वेर है उसकी चारो साइड पर कार ने ट्रेवल किया तो स्क्वेर के चारो साइड की खासियत क्या होती है कि चारो साइड की लंबाई बराबर होती है स्क्वेर की एक वर तो एक हिसाब से वो ये कहना चाहरे है कि चार अलग लग या फिर च्यार distance के stretches, च्यार parts cover किये, जिनका distance same है, च्यारों का ratio same है, ये उसने V की speed से travel किया, ये उसने 2V की speed से travel किया, ये 3V की speed से travel किया, ये 4V की speed से travel किया, च्यार टुकडे, जो कि बराबर है length में, अलगलग speed से travel किये, तो इस distance को मैं क्या assume करूँ, ताकि V, 2V, 3V, 4V सब से divide हो ज तो distance को मैंने assume कर लिया, एक तो distance के अंदर मैंने v माल लिया और चीर, 3,2,1, इन सब तो टोटल टाइम तो टोटल टाइम देख लेते हैं भी तो यहां पर कितना टाइम लगेगा 12 वी डिवैड़ेड़ बाई वी 12 मालक से लिक लेता हूं यार 12 यहां पर 6 यहां पर 3 4 12 यहां पर च्यार च्यार दिये 3 तो 6 और च्यार 10 और 15 25 अच्छा उसने कुछ पूछा है इफ यू इस दा आवरेज स्पीड तो यह हमने आवरेज स्पीड निकाली है इस इस इकल टो यू आगे आपको दुकरो एक बार पता है इस अग्जाम के लिए स्टूडेंश को जितनी महनत करनी पढ़ती है कबर करने के लिए कोई भी अगर डिसेंट टीचर है इमानदारी से अपने बच्चों को पढ़ाता है अपने कंटेंट को अप्डेट करता है कोई भी टीचर सिर्फ अपनी बात नहीं करा दिया है इफ यू is the average speed of the car in its driver on the square then which of the following is correct फे तो यू और वी का relation तो यू इस इकल टू बारा चो के 48 बटे 25 वी तो ये 25 दूनी 50 यू जो है ये 2 वी होने से थोड़ा ही चोटा है 2 वी से चोटा है और वी से तो बढ़ा ही हो जाएगा फिर ठीक है ये हो गया U जो है वो किसके बराबर है 25 दूनी 50 2 V यह 50 तो है 2 V होने से थोड़ा सा रह गया और 1 V से तो बढ़ाई है ठीक है तो U जो है वो V से बढ़ा है 2 V से छोटा है CDS में पूछा गया equation clear है जी आगे बढ़ें यह बताओ if a car covers a certain distance in one hour 24 minutes by covering two-third of the distance at 52 km per hour and the rest रुको एक बार मिरा देहन डाइबर होगा यह मैं एक बार इस देखना चाहरा हम अपकरो इसको मेरी आंकों में ऐसा ऐसे reflection दिख रहा था मेरे idea आया कि क्योंने वहाँ पर थोड़ा सा चेंज करें वह अफ्य अच्छा रहा idea चलो अब देखते हैं if a car covers मेरी picture में तो कोई दिख्कत नहीं आई इसमें नहीं एक टाग दिख रही है if a car covers a certain distance in 1 hour 24 minutes by covering two-third of the distance at 52 km per hour and the rest at 65 km per hour then find the total distance तो कोई दिख्कत नहीं इसने यह बताया है car ने क्या किया car ने total distance में से two-third यानिकि total distance तीन है तो उसमें से दो हिस्से उसने 52 km per hour की speed से travel कर दिये एक हिस्सा उसने 65 km per hour की speed से travel कर दिया clear है और overall उसको इतना time लग गया पूरे distance को travel करने में तो बताओ total distance कितना है तो distance के लिए मुझे क्या क्या चीए मुझे एक बात बताओ distance is equal to speed into time time है की नहीं हां जी सर तो time मेरे पास है speed है की नहीं तो पूरी जरनी की average speed निकाल लो पूरी जरनी की average speed मिल जाएगी और पूरी जरनी का time दे रखका है तो speed into time is equal to distance कतम बात विदिक्कती नहीं ठीक है जी तो average speed कितनी होएगी इन दोनों के अंदर 13 13 हैं तो एक तो पूरे distance को मैंने 2 प्लस एक 3 मान रखा है तो पूरे distance के अंदर एक तो मैंने 13 देना पड़ेगा ठीक है अगर मैं 13 दे दूँगा तो यहां पर एक 2 भी देना पड़ेगा आप बोलोगे जी हां सर ठीक है तो 13 और 2 मैं दे चुका हूँ यहां पर मुझे एक 5 भी देना पड़ेगा तो पूरे distance को मैं इतने गुना कर चुका हूँ 13 इंटू 2 इंटू 5 ठीक है अभी मैं time देखना चाहरा हूँ 52 से अगर मैं divide करूँगा तो 13 दो और 2 कर दूँगा total distance upon total time का क्या मतलब है average speed average speed को मैं multiply कर दूँगा time से time कितना लगा एक गंटा 24 मिनट एक गंटा 24 मिनट को घंटों में बदल के लिखो 12 दूनी 24 बारा पंचे साथ यान की 7 बाई 5 क्लियर है यहां पर जो मैंने side में मैंने परदी ही लाए है है जो मैंने परदी ही लाए न लुव इतनी बड़ी एक चिपकली उपर दोगे निचे से निकलिये ते रहत यह 49 मगरमत से कम नहीं है कि नॉर्मल चिपकली इतनी तो उसकी पूछ मोटी हम लोग क्या दान्ना पाल रखका है मैंने आफे स्टूडियो में अध 78 km per hour option है क्लियर जी यह ने म्त्स का क्वेशन है को चिपकली से रहा नहीं है यह चिपकली देख की दा मेर को यह लग रहा है कि मुला यह तो उपर को देख की दा को चली डा लेगी यह क्रो Aksi hya travelled one-fourth of the distance with a speed of 60 km per hour one-sixth of the distance with a speed of 40 km per hour with what speed he has to travel the remaining distance that the average speed of the whole journey is 48 km per hour आप कर शखते हो मेरे बताने से पहले मेरे बताने से पहले आप कर शखते हो । मेरे बताने की जरुरूत निया है करो प्रूओ नहीं exactly same concept यहाँ पर रहेगा 1 4th distance को travel किया 1 6th distance को travel किया तो 4 और 6 का LCM क्या होएगा 12 मान लो ठीक है total distance को 12 assume कर लिया हमने 12 का 1 4th 3 unit distance कितने की speed से 60 1 6th 2 unit distance कितने की speed से 40 3 और 2 5 12 में 5 गए 7 unit distance इसने बता है नहीं बोल रहा है 7 unit distance को किस speed से travel करूँ यह average speed 48 आई तो आप माल लो कि x की speed से travel किया अगर इस distance को इसने x की speed से travel किया तो average speed 48 आगी तो ठीक है अब आप average speed निकाल लो इस information से और उसको इसके साथ equate कर इस information से average speed निकाल लो वो 48 के equal होनी चीए तो sir x से divide करूँगा calculated होएगा तो पूरा distance फिलाल हमने 12 मान रखा है लेकिन आप distance को इतना मानो ना कि इन सब से divide हो जाए तो बताओ sir क्या करें देखते हैं देखो ये 60 से divide होना चीए उसके लिए मुझे 20 गुना लेना पड़ेगा पूरे distance को अजी sir अब यह यहाँ पर इसे भी लिख सकते हैं पहले ही 20 गुना लेना पड़ेगा ठीक है 40 से divide हो जाए उसके लिए 20 गुना लेना पड़ेगा जो कि मा उलड़ी ले चुका हूँ और x से भी divide हो जाए उसके लिए x गुना भी लेना पड़ेगा तो मैं पूरे distance को 20 x x गुना क्यों ले लो 20 x x भी माल लो कोई दिक्कत ने उसमें क्या प्रिशा नहीं अब देखो अगर मैं 60 से divide करूँगा 20 तीए 60 x को तो आएंगे x गंटे अगर मैं 40 से divide करूँगा 20 और 2 कट जाएंगे आएंगे x गंटे अगर मैं x से divide करूँगा तो x x कर जाएगा आएगे 140 गंटे तो यह आगया 2 x प्लस 140 गंटे यह क्या आगया time distance upon speed तो total distance upon total time आगी average speed जो क्यों होनी चाहिए 48 के बराबर कर दो भी शोल क्या ही दिक्कत है ठीक है अगर दे आप बोल रहे हैं उतर अगर देते हैं 12 दूनी 24 24 दूनी 48 2 पंजे 10 यहाँ पर हो गया 5 x यह उदर जाएगा ठीक है तो 5 x is equal to 2 x plus 140 आपको देख रहे हैं 2 x plus 140 इधर मैंने shift कर दिया 5 x is equal to 2 x plus 140 2 x इधर है 3 x is equal to 140 x is equal to 140 by 3 3 चो के 12 ती चे गटारा 46 2 by 3 याने की option भी याने की option भी अभी आपको screen कैसी दिख रहे हैं मैं रहे हैं रहे हैं आगे बढ़े यह बताओ the ratio of the distance between two places a and b to the distance between places b and c is 3 x 5 यह बोल रहे हैं कि दो places है a और b इनके बीच में और जो places है b और c इनके बीच में जो distance का ratio वो है 3 x 5 अगर यह distance 3 है तो यह distance 5 है ठीक है a man travels from a to b यह CGL tier 2 का question है a man travels from a to b at a speed of x km per hour and from b to c at a speed of 50 km per hour if his average speed of the entire journey is 40 km per hour अगर entire journey की average speed 40 km per hour है तो बताओ इसकी value किया तो simple जैसे हमने किया था total distance फिलाल हमने कितना मान रखा है total distance 5 और 38 unit मान रखा है लेकिन बात बनेगी नहीं यह उपर वाला 50 से कब decide divide होएगा जब मैं 10 गुणा कर लूँगा और यह x से कब divide होएगा जब मैं x गुणा कर लूँगा तो total distance को मैं 10 x गुणा मान चुका हूँ ठीक है अब x से divide करो x से x कर जाएगा 10 30 30 30 गंटे हो गए जी आपर प्लस निचे लिख लेता हूँ 50 से 5 और 10 गए x तो 30 प्लस x यह time लग जाएगा total distance upon total time is equal to average speed जो की है 50 कर लो फिर क्या दिक्कत थे इसमें अब इसमें comfortable हो गए कि नहीं हो गए ठीक कर देते हैं cross multiply ऐसे वैसे करने को मैं इस x को उधर लेके जा सकता हूँ 3 10 गुणा हो जाएगा तो x की value 50 होगी यह मुझे 50 होगी है 30 होगी चलो जो भी है यह 8 x है यह उधर जाएगा 8 x is equal to 5 x plus 1500 होगी 3 x is equal to 150 x is equal to 50 काफ उचतर है 50 minus 10 that is 40 x 150 plus 151 गलत हो गया गया अच्छा यह 40 थी और मैंने 50 लिख दी मैंने यह देख लिख दी sorry my mistake क्या हो जाएगा 8 x उधर जाएगा 4 x 4 x इदर आएगा 4 x is equal to 120 x is equal to 30 मैंने इसे कर ली x की value 30 है 30 minus 10 is equal to 20 30 plus 1 is 31 20 is to 31 क्लियर है यह करो यह देखता हूँ करोगे नहीं करोगे क्या करोगे देखता हूँ देखता हूँ then he returns from c to a at x kilometer per hour यह बोल रहे हैं एक बंदा point a से point b तक गया फिर point b से point c तक गया point a से b तक कितनी speed से गया 50 kilometer per hour b से c तक कितनी speed से गया 75 kilometer per hour अब वो भल रहे हैं वो c से a तक आ गया वापिस ठीक है a to b b to c का ratio है 2 is to 3 ठीक है यह distance अगर 2 है तो यह distance 3 है तो वो c से a आया तो उसने total कितना unit distance ट्रेवल किया उसको c से तक लाओगे तो तो आगे की तरफ माल लो 5 unit distance travel करा दिया सिरफ यह matter करता है कि कितना distance travel किया यह matter थोड़ी करता है कि किस direction में गया सिद्धी line पर जाना जरूरी थोड़ी total कितना distance travel किया कितनी speed से travel किया तो बस ऐसे माल लो और यह जो उसने distance travel किया यह x की speed से travel किया तो उसकी average speed इतनी निकली है तो x की value बताओ क्या होगी तो बहुत ही simple है अब यहां से average speed निकालोगे इसके equal put कर दोगे that's it इससे पहले हम इस equation कर चुके हैं कि आपको निकालना चाहिए था कि यह बताओ पताओ थोड़ा से दिमाग लगा कि निकालना चाहिए था कि नहीं अभी देखें पांच और तीन आठ और दो दस टोटल डिस्टेंस इस दस निचे में लिकूंगा टोटल टाइम तो देखूंगा टोटल डिस्टेंस को कुछ गुणा करना खि़े रहे है कि नहीं यहां के लिए पत्चीस गुणा करूंगा kesi और यहां के लिए पत्चीस गुणा तो यह 25 गुणा तो होगि गया यहां के लिए एक सगुणा तो टोटल DAM डिस्टेंस को 25 गुणा कर दिया मैंने क्या कनलिया थी कई, एख खलकके में मतलें, ना तुम मेरे इस, तो टोटेल डिस्टेंस बटे में, टोटल टाइम मेरे भाई अहां पर कितना टाइम लगाए है मेरे भाई, तो प्चास से डिवाइड करूंगा तो तो दो और 25 कट गे, X, फचत्तर से डिवाइड करूंगा तो 25 ओर तीन कट गे, X, X से डिवाइड करूंगा तो 125, X से एकस कट कहा, 25, 125, तो 2X प्लस 125, total distance upon total time is equal to this, तो उननचास का पहाडा आना चीए आपको नहीं आता, तो पूदक पहाड़ तीमा पहाड़ पूनचास एक पहाड़ को भी नहीं आता, दिल छोटा करके मत बैठ जाना कई लोग, उननचास का बड़ा करें और टे यार, वैसे multiply कर लेंगे, उननचास का बड़ा मेरको आता है लेकिन एक तक आता है, दो तक प्याता है, तो 6 से इसको multiply करूंगा, 6 चोके, 24, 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 पहाड़ा है, यहां कि सब्सक्राइब है, तो 5 यह जिनकाल भी, 25, 24, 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 24x यह जो 125 है इसमें से 25 निकालो और उसको चयार दे दो 25 और 400 बना लेगे हैं पर 5 और 3 15 बच जाएगा तो इसके अंदर 25x इसकी वेल्यू 25x होगी 26 के अंदर क्या जोड़ हो कि 49x 25x 25x की अगर यह वेल्यू है तो 25-6 के डेड़ चो 60 उसने यही पूछी है that is option D TCS तवारा एक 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 जाम लिया आ गया था ICAR का उसके अंदर पूछा थे क्यों सीजियल, रेलवे, स्टेट एक्जाम, TDS सबके लिए रिलेवेंट है कि उस एक्जाम का भी सेम से लिए बस है जो हमार यह बताओ एक बंदा A से B तक जाता है 12 की स्पीड से ठीक है और वापिस वो आता है यह इसे बी तक जाता है 12 की स्पीड से फिर B से A तक आता है तो distance तो उतना है ट्रेवल करेगा जितना उसने जाती वे गया था एक्जक्ली सेες सेम डिस्टंस म calming जो बार और मन लिया इसको मैं बार माल लिया इसको मैंने बार माल लिया इमीह मालना पड़ेगा इससे उतने माणना पड़ेगा यहां परं इस अधेयर सो टोटल हुग winterשidels को हो गया बारर यागर बारr टोटल टाइम टेकन, बारा एक कमबारा, च्यार दिये बारा, तीन और एक च्यार, च्यार चिकेश, अगर वो वापिस बुला ले तो उतना है डिस्टेंस ट्रैवल करता है, अलाकि येक्वेशन मैंने इसके लिए नहीं दिया, येक्वेशन मैंने क्यों दिया है, मैं आपको बताता है, सुनो, सुनो अध्यान से दुनिया वालो, लेखो, अगर कोई बंदा सेम डिस्टेंस अलगलग स्पीड से ट्रैवल करता है, ए से लेकर बी तक, अगर ए किलोमेटर पर आर की स्पीड से उसने ट्रैवल किया, और बी से लेकर स्पीड तक, अगर उसने बी किलोमे केबल होने चीए ऐसे आजूम करने की नौबत नहीं आने आई आवरेस स्पीड होएगी 2ab upon a plus b same distance को अगर अलग-अलग speed से करे तो ठीक है क्योंकि ये situation बार-बार आएगी same distance को लग-अलग speed से करेगा तो ये formula याद होना चीए रटा हुआ होना चीए लिख लो अपने नोपस के अंदर तो 2a पहले वाली speed क्या है 12 दूसरी speed है 4 क्योंकि वो गया है और आया है same distance travel क्या लग-अलग speed से तो 2a b upon a plus b बार आउट चीए 16 ठीक है clear है तो आपकाट देंगे च्यार से च्यार पर जाएगा च्यार से तीन पर जाएगा तीन दू नीच है इच्छ है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो इस फॉर्मुले को ध्यान रखो भी ये बताओ a man traveled a certain distance by train at the rate of 25 km per hour and walked back देखो उसने train से एक distance travel किया और उसके बाद वापिस पैदल चलके आगया तो गया तो भी same distance वापिस आया तो भी same distance गया था 25 की speed से आया है 4 km per hour की speed से same distance को अलग-अलग speed से travel किया कि नहीं किया जाएगा तो जो distance cover किया आएगा तो उतना ही distance होएगा उसी रस्ते से आया है यह मत वालना सर अलग रस्ते से आया हो ठीक है बक्वास नहीं चलते है एग्जैमिल के सामने फिर अलग रस्ते से माक्स देता है अलग रस्ते से नोकरी नहीं किया तो same distance को उसने 25 की speed से travel किया और same distance को 4 km per hour की speed से travel किया यहां पर वो formula लगा दूँ तो overall पूरी जर्नी पूरी जर्नी कौन से जाने की और आने की formula क्या है 2ab over a plus b इसको कैसे भी कर लो 2xy over x plus y आपका दिल करें वैसे कर लो ठीक है the whole journey took 5 hours in 48 minutes पूरी जर्नी को इतना time लगा तो पूरी जर्नी की speed आप निकाल सकते हो पूरी जर्नी का time आपके पास है यह बोल रहे हैं दा distance was की distance कितना है speed है time है speed into time is equal to distance तो पूरी जर्नी की speed कितनी है 2ab upon a plus b यह है जी average speed of the whole journey पूरी जर्नी का time कितना है पूरी जर्नी का time है जी पास गंटे 48 मिनट 48 बटे 60 गंटों में का नोट करना है 1245 बारा पांचे साथ पाचो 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 पत्चीस वर चार उनकतिस व्टे 5 ठीक है सर लेकिन इसने क्या पूचा है अब ध्यान से इसकी statement को पड़ो यह point A है यह point B है एक बंदे ने एक certain distance यानि कि यहां चे लेकर यहां तक train से ट्रेवल किया एक बंदे ने certain distance train से ट्रेवल किया और फिर वापिस वो पैदल चलके आ गया है और the distance वा जो distance कितना था यानि कि जो certain distance उसने ट्रेवल से ट्रेवल किया था वो कितना था पूरी जरनी जो मैंने average speed निकाली है वो निकाली है जाने की और आने की बराबर जो मैंने time लिया है वो लिया है जाने का और आने का पूरा, average speed में जाने के और आने की पूरी जरनी की निकाली है, जो time है ये भी पूरी जरनी का दे रखा है, लेकिन distance सिर्फ जाने जाने का पूछ रखा है, तो जो भी distance है A और B के बीचे में, वो दो बार count हो जाएगा, जोकि speed भी जाने की आने की पूरी जरनी की है, time भी जाने का पूरा जरनी का है, तो पूरी जरनी का जाने का आने का टोटल डिशन जाजय जाजा जाएगा, यहां से, उसको half भी करना है, उसको half भी करना है, उसने सिरफ एक तरफ का पूच था, तुमरे तो कभी कभी क्या होएगा एक तरफ का distance पूछ लेगा कभी कभी क्या होएगा दोनों तरफ का distance पूछ लेगा आये हुए question है तो ध्यान रखना है कि उसने कैसा distance पूछ आए हर तरह का question मां करवा हूँगा स्टूदेंट गोज टू स्कूल एट स्पीड ओफ फाइव और हाफ किलोमेटर पर आर एंड रिटन्स एट स्पीड से आता है उस स्पीड से तो डिस्टन्स तो सेम हो गया गया उस स्पीड से आया उस तो स्टूड ने जो टूटल इस तो डिस्टन्स कवर्ड किया वह बता हो जरने के जाने का आने का टोटल पूछ रहे हैं सिरफ स्कूल का डिस्टन्स ने पूछ लिया बता देते हैं ऑवर और जरनी कि αवरे फीड क्वेड कि आएक 11 आपटे दो 2 A B, कि इस स्पीर से आया बाद में 4, over A plus B, तो 11 आपटे दो याने कि 1.5 और 4, तो 9.5 जो कि वोगा, 19 स्पटे दो ठीक है, 2 A B over A plus B, निच्चे मैंने A plus B लिखती है, ठीक है यह तो speed हो गई overall time time कितना लगा उसको four three by four तो चार्सों के सोड़ा और तीन उन्नीस पटे च्यार यह time लगा speed into time यह distance आ जाएगा ठीक जी 22 km उसका school 11 km दूर है लेकिन उसने total 22 km डिस्टेंस ट्रेवल किया है जाने में होगा ठीक आगे बड़े यह बताओ तो कर ट्रेवल से इस्टेंस एक स्काटर अल्र कैस्ट ड्रेएट से कर डिस्टेंस प्राhग गई कर डिस्टेंस पांगे से प्लऻक्र ही यह 10 गांटेष का क्या से ज्सक्र अल्रू का स्क्रेटू कर डिस्थ 11 एक कार ने X किलोमेटर का distance ट्रेवल किया यहां से यहां तक इस speed पर और फिर return हो गई तो X की value तो one तरफ ही होगी ना X की value तो वही होगी ना जो इस से लेकर इस तक इन दो point के भीश में जो distance है यानि कि एक तरफ जाने की value को हम X बोल रहे है X किलोमेटर गई इस speed जे और वापीस आगी overall तो उसने 2X कवर कर लिया लेकिन X की value क्या है जो इसके और इसके भीश में point है यानि कि एक तरफ की दूरी X क्या है एक तरफ की दूरी तो half करना पड़ेगा क्योंकि हमें तो पूरी जरने की speed मिलती है जाने की और आने की तो चलिए जी तो 2AB actual पूचा हुआ question है तो A की value है जी यह 9,5,45,50 by 9 2 A B upon A plus B A plus B क्या हो जाएगा 50 by 9 plus 5 9,45,95 9 लेकिन यह speed किसमें है sir speed तो meter per second में यह average speed आ गई यह तो meter per second में है time ars में है sir अब हम क्या करेंगे ठीक है और जो x की value उसने बोली है वो भी kilometer में है तो इस speed को kilometer per hour में कनोट करेंगे तो meter per second में है बड़ी unit की तरफ जा रहे हैं तो 18,5 से गुणा करेंगे तो 7,5 35,3 38,5 तो speed into time आ गया distance लेकिन एक तरफ का distance चीए सिर्फ x की value तो 2 से भाग भी कर रहा हूँ तो समझे रहे हो चोटे मोटे बाते हैं एक भी छोड़ दी तो वहाँ पर answer गलत हो जाएगा clear, काट पीट दें अब इनको ठीक आजे तो 25 पाचू 25 तो नहीं, 50 पाचास 19 तो नहीं 38,19 पाँजे 9 और 5, 9 और 5 नीचे कुछ बचा है, नहीं ठीक उपर बचा है, 18 और 2 और 2 18 चुके बहतर अब बहतर पर निसान नहीं मार देना एकस की वैल्यूं 52 है, उसने पूचा क्या है, उसने पूचा एकस प्लस थ्री ही कहई, मसदार हो गया एकसप की नहीं उसको पता है कि आप जैसे लोग उताव ले रہते हैं एकस की वैल्यूं भाँ वैल्यू नीकलते हैं इकजाम में ऐसे, फुटना जाए कि मैंने इतने एक्जाम करेक करके हैं एक बात मेरे साथ हमेशा रही कि शान्ती से एक्जाम करेक हुता है अड़ बड़ा हाट में रहेंगे तो कभी भी एक्जाम करेक नहीं है उस शान्ती की प्रेक्टिस करने पढ़ेगी शैन्ति का मतलब सलोर नहीं होता है, शैन्ति का मतलब आप काम हो, वट काम ठीक ठाक स्पीड से कर रहे हो, आप जल्द बाजी में मिस्टेक ने कर, समझ में आगई जी बात, चलो, और जिस चीज के आप घर पे प्रैक्टिस करोगे, वही चीज आप एक्जाम में शो कर दोगे तो घर पे किसीज के प्रैक्टिस करनी है, काम रहने के आराम से एक्वेशन करने की, हो सकता आप काम रहोगे तो स्टार्टिंग में आप ज्यादा टाइम ले लोगे, फर्स्ट टाइम आप काम हो रहे हो, तो आप हो सकता है ज्यादा टाइम ले रहे हो, आपको यह लग रह रहा है पर दिरे दिरे प्रैक्टिस हो जाएगी ना जी स्पीड बढ़ जाएगी एक्वेशन का दिलिवरी बॉई स्टर्टिड फ्रम इज ओफिस अट 10 a.m. तो दिलिवर अ आर्टिकल ही रोड ही स्कूटर एट इस स्पीड फिर्टी तो किलम्टर पर आर सिर्टिड एट इन वेट इन फिर्टी ने टृटल इस ट्रेवल किया यानि कि गया और आया ओ वहा टॉटलिशन स्टिगा सरदोनो तरह भाता ना है गया की स्पीड से गया इस स्पीटिक एवरेश स्पीड मिल गई पूरी जरनी की पूरी जरनी का टाइम मिल जाएगा सर जी हाँ डेफिनेटली मिल जाएगा वो दस बजे निकला था वो गया वहाँ पर 15 मिनट वेट करी फिर वो वापीस आया वो 11 बज के 25 मिनट पर वापीस आया तो टोटल आप एक बार पूरा टाइम देख लो 10 बजे से लेकर 11.25 तक एक गंटे 25 मिनट बीच में 15 मिनट जो थी उसने वेट किया था 15 मिनट जो थी वेट किया था डिस्टेंस ट्रैवल करने में नहीं खर्चेते हैं हम यह देखना चा czasu रहे हैं पूरी जरनी के वरे स्पीड किया है वो आ लगाए उसमें से 15 मिनट वेट किया था तो एक 25 में से 15 गटा दो एक गंटे 10 मिनट एक गंटे 10 मिनट पूरी जर नहींगा टाइम है निकालना स्टार्ट करते हैं question 2ab upon a plus b ठीक है इंटू time तो 1 1 by 6 गंटे में बदलोगे तो यानि कि 7 by 6 तो speed into time that is distance total distance पूचा है तो half करने की जरूरत नहीं है ठीक है जनाप clear है तत्व आठुचपपन आठ चोके 32 थै चोके 24 चार चोके 16 दुनी 32 option c answer is option c I am drinking water and you will be solving question without posing the video मज़ेदार question है वाई cpo में पूचा गया है तो relevant है sir बिल्कुल relevant है यह person travels मैं यह देखता हूँ आपका दिमाग कितना चलेगा पहले concept आपको करवाद सुका हूँ वो concept याद आएगा कि नहीं आएगा यह person travels a total distance of 300 km and then returns to the starting point एक बंदा जो है वो 300 km का distance travel करता है ठीक है जी और फिर वापिस उसी point पर आ जाता है तो एक बात तो clear है same distance उसने travel किया है गया है और वापिस वहीं पर आया same distance travel किया है दोनों बार एक बार गया एक बार आया time taken by him for the outward journey outward journey कि जब वो जा रहा था जो जा रहा था तो जो उसको time लगा वो पांस गंटे ज्यादा लगा जाते हुए उसको पांस गंटे ज्यादा लगा then the time taken for the return journey आते वक्त के comparison में उसको जाते वक्त पांस गंटे ज्यादा लगा यानि कि जाते वक्त speed कम रही होगी simple सी बात जभी time ज्यादा लगा if he returns at a speed of 10 km per hour more अगर वो 10 km ज्यादा की speed पर आया है यानि कि वो गया है मालो s की speed पर तो वो आया है s plus 10 की speed पर ठीक है जी तो what is the average speed to average speed क्या तो मैंने आपको एक चीज करवाई थी speed and time plus minus करवाय था कि नहीं करवाय था कि अगर same distance के same distance को अमने cover करना है speed के अंदर plus कर देंगे तो time negative हो जाएगा speed में negative कर देंगे अगर मालो एक बंदा the same distance को travel करने के लिए अपनी speed को 10 बढ़ा देता है तो time 5 गंटे कम लग रहा है तो वही same situation है तो उसका formula याद है आपको बताय था distance is equal to speed into time s1 into s2 बटे में delta s यह होगी speed speed का department हो गया इसके अंदर तीन तरह के speed आ रहे है अब यह मत बोलना है सर total 600 के अना 300 km s की speed से 300 km s plus 10 की speed से हम compare कर रहे है कि same distance को अलग अलग speed से अगर travel कर रहे है तो time में क्या फरक है s1 into s2 बटे में speed के बीच में 10 का फरक है दोनों में और time का फरक जो हो 5 कंटे का create हो है clear है तो वह वाला concept भी यहां पर यूज हो रहा है तो आपको दोनों speed मिल जाएंगे आप लोगो ठीक है सर दोनों speed मिल जाएंगे उसके बाद क्या विदा तो same distance अलग अलग speed पर every speed का formula लगा दो टूए भी अपने प्लस प्लस ठीक है करते है फिर solve why 5 तूणी 10 और 2 यहां पर दोनों के बीच में कितने आफ रख करना है सर 10 का दो ऐसे नंबर है इनके बीच में 10 का gap है और यह product है तो मैंने क्या बोला यह अगर gap 10 का करना है वहां से 10 चीन लो gap 10 का करना है अला कि मैं एक्जाम में यह लिखता नहीं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ gap में से जो वी चीन होगे दो बारी चीन लो product में से तो product होना जी है 3 और 2 6 और gap होना जी है 1 तो यह तो साब साब दिख रहे हैं 2 और 3 में 1 का gap है product 6 अब इनको 10 लोटा दो एक तो 20 है और एक 30 है यहनि कि S की value 20 है S plus 10 की 30 है S की value 20 है S plus 10 की value 30 है clear है तो average speed क्या होगी 2AB 2AB upon A plus B टीक है 2 0 से 100 बनता है मैंने 50 से काट दिया 50 तो नहीं 100 टीक 8 34 आंसर इस ओप्षिन से clear है कैसा लगा question बढ़िया था किरन covered half of the distance with 30 km per hour with what speed she has to cover the remaining half of the journey तो the average speed of the whole journey is equal to 40 km per hour तो simple सी बात है उसने अध्य distance को travel किया 30 km per hour अध्य distance को मैंने मान लिया X km per hour से cover किया होगा तो same distance को अलग-अलग speed से cover करेगा कोई भी बन्दा तो 2AB upon A plus B यह average speed होगी और यह बोल रहे है कि average speed 40 रही है खतम X की value निकालो क्या ही दिखता बताओ तो 32,60 है 20,40 20,30 इसको दो तरिक के से कर सकते हो इस 3 को निचे भेज दो इस 3 को निचे भेज दो मैंने निचे भेज दिया X और X plus 30 में 30 का फरक है और यहां पर तो भाई एक का फरक है तो क्यों न 30 गुणा कर दें दोनों values को 32,60 30 ती है नब्पे यहनिकि X की value 60 है X plus 30 की नब्पे तो X की value 60 है जाएगी दोनों जगे से यह फिर cross multiply कर लेते है ठीक है दोनों तरिके सिखाए आपको यह बताओ प्रिया ट्रेवल डे शर्टेन डिस्टेंस विदे स्पीड ऑफ 40 क्लाउंटर पर आर प्रिया ने 40 क्लाउंटर पर आर की स्पीड से एक डिस्टेंस ट्रेवल किया ठीक है 40 क्लाउंटर पर आर की स्पीड से चली गई at what speed she has to return कितनी स्पीड पर वो return करे that the average speed of the whole journey will be 80 क्लाउंटर पर आर तो मैंने माल लिया वो x की स्पीड से return करेगी और पूरी जर्ने की स्पीड जो है 80 क्लाउंटर पर आर हो 40 की स्पीड से गई x की स्पीड से आई same distance अलग-लग स्पीड से travel हुआ average speed हो जाएगी 2 a b upon a plus b average speed वो बोल रहे है 80 होनी चाहिए तो अभी देख लेते हैं चाहिए 49 दुनी 80 यहाँ पर एक बच गया x is equal to 40 plus x x से x कट गया 0 is equal to 40 तो सरी यह क्या हो गया it is not possible possibly नहीं है हमने situation solve की तो उसमें ऐसी statement आ गई जो कि mathematical common sense का मलब उलंगन कर रही है या फिर उसको contradict कर रही है mathematics को 0 is equal to 40 यह पोसिबल नहीं है it is not possible यह situation possible नहीं है तर लेकिन practically दिमाग में नहीं कुछी की मलब यह क्या हो गया तो भी पताता हूं देखो उसने किया क्या उस बंदे ने क्या किया प्रिया ने एक distance 40 की speed से cover किया मालो यह distance उसने 40 km पर आर की speed से travel किया ठीक है अध्दा distance वो बोल रहा है कि इस distance को exactly अध्दा distance को कितनी speed से travel करें overall जो speed हो एक टीकलाउटर पर आरा जाए ठीक है तो देखो मैं यह कर लेता हूं कि इस distance की यह speed है इस distance की speed है और overall पूरे distance की this प्लस इस तो क्यों ना इस डिस्टंस को ऐसा माल ले कि सब चीजों से डिवाइड हो रहा हूँ तो मैंने 40 माल लिया यहां पर ठीक है जी तो एक गंटा यहां पर फिनिस हो गया यहां पर कितना टाइम लगे और यहां पर एक गंटा ओवरल पूरी जरनी एक गंटे में करनी है हान जी और आदी जरनी में ही टाइम खतम हो गया है तो उसके बाद अब उसके पास पहुंचना पोसीबल है मालौ आपको तीन गंडे में कहीं पर जाना है अब तीन गंडे में आद्दी जगे परioned पहुंचे हो अब मैं कितनी स्पीड पर जाओ कि मैं टाइम पर पोँचा हूँ नहीं अब का सम Take Care होचुका है अब नहीं पोच सकते हैं अब आपको नारद की तरह प्रकट होना पड़ेगा जो कि अपने questions में valid नहीं रहेगा उसे में भी हो सकता है एक second लग जाएगा अपका time खतम हो गया बीच में या तो time खतम हो जाए पूरा यह time से मालों यहीं पर एक गंटा 10 मिनट लग जाती वो पहले ही जादा time लग गया तो that is not possible ऐसी एक situation create करती गई है कि पूरी जरने का time ही खतम हो गया रस्ते में तो कितनी भी speed कर लो आप नहीं पहुंच सकते भाई time machine में बैठना पढ़ेगा यह बताइए a train travels a distance of 192 km at an average speed of 80 km per hour from station P to another station Q ठीक है then travels back to P and the whole journey took this much time find the average speed of the train on the return journey ठीक है तो कोई दिक्कत है नहीं ठीक तो यहां से यहां तक का distance मालो 112 km के distance में उसने speed करी 80 की 112 km गई आप बोलोगे सर आपने आग गे चला दिया वो वापिस आई तो क्या ही फरक पड़ता है उसने किया तो 112 km का distance ना travel आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ यह उसने x की speed से किया overall 112 into 2 overall 112 into 2 यह जो total distance है वो इसने इसको मैं क्या करूंगा मालो मैं वो आपिस आने की speed को x मालो इस तरिके से भी हो सकता है time को equate करें दूसरा तरिक का असान पड़ेगा क्या देख लो मैं एक बार average speed अपनी सारी निकल जाएगी ठीक है average speed हो गई time हो गई distance से compare कर दें भी ठीक रहेगा and the holes are नहीं this won't be good मैं यहां पर time को equate करने वाला था जैसे आपको practical situations समझाई लेकिन वैसी ज़रूर ही नहीं है वैसा वैसे करना दूसरे वैसे easy रहता है समझना वो 80 km पर hour की speed से गई मैंने माल लिया वो x km पर hour की speed से आई ठीक है तो same distance 80 और x की speed से travel हो है अलग-अलग speed से तो average speed क्या बाज़ेगी पूरी जर्नी की 2 A B upon A plus B पूरी जर्नी की average speed? Sir पूरी जर्नी में time कितना लगा? कितना लगा? तो पूरी जर्नी की speed into इसवर आएंट फूरी जर्नी का टाही पूरी जर्नी का डिंस्टन्स स्पेड इंटू टाहिंव करना है सकी है यह है पर मिन स्टेक कर शक्ते हैं की आई जाएगी easy it is 23 से अगर मैं इसको काटू कटेगा की नहीं पता नहीं साथ से काट लेते साथ से भी कटेगा की नहीं साथ से भी नहीं कट रहा 2 से 2 गया 4 7 28 4 चुके 16 4 8 32 कट रहा है 63 48 65 ठीक है दो option आपने पास क्या है उपर मैं इस X को रखो नीचे 80 प्लस X को रखो मैं क्रोस मुल्टिपलाई नहीं करता हूँ इसे क्वेस्ने में जनरली ठीक है उपर मैंने X को रखा नीचे 80 प्लस X को रखा बागी सारे मामले को इधर बेज रहा हूं इस 5 को उपर पांच से 5 कट रहा है तो क्यों भेजें तीन को उपर रखा हमने और इस 7 को नीचे भेज तो यहां पर इन दोनों के बीच में कितने आगएप है से का यहां पर कितने आगएप है च्यार का तो हो जी च्यार इंटू 20 से होता है तो 20 कुना कर रहे हैं चीजों को तो 20 थी है 60, 20 सत एक 140, X के वल्यू साथ आगी देखो तो ही से भी निकाल लो क्रोस मल्टिप्लाइ करते हैं तो अभी ऐसा होता है लिकने यह थोड़ा सा दिमाग पर कम जोर देने वाला मैथ है जैसा कि मेर को लगता है आप क्रोस मल्टिप्लाइ भी कर शकते हैं उसमें कोई बढ़ाई नहीं है तीक, कोई भी मैठा बढ़ा नहीं है आपको जो सूट क km which he divided into 6 stretches, 6 उकड़ों में उसने बाट दिया, which were exact multiples of either 4 km और 5 km, उसने 6 उकड़ों में बाट दिया, ठीक है हम भी बाट लेते हैं, एक, दो, तीन, 4, 5, 6, एक, दो, तीन, 4, 5, 6, ठीक है, which were exact multiples of either 4 km और 5 km, तो यह जो 6 टुकड़े हैं, यह या तो 4 km के multiple हैं, या 5 km के हैं, ठीक है जिए, the first 4 stretches were 4 km, 5 km, 8 and 10, तो पहले 4 stretches हैं, 4, 5, 8 and 10, तो टोटल कितना हो गया जी distance, 8 और 4, 12, 5, 17 और 10, 27, 27 km distance अब तक हो चुका है, total 49 है, बचा कितना है, 9 में से 7 के दो, 22 km का distance है, इसको ऐसे 2 हिस्सों में तोड़ना पड़ेगा, ऐसे 2 हिस्सों में, वो या तो 4 के multiple हो, या 5 के, exact multiple, ठीक, आगे question के according देखेंगे, multiples of 4 km and 5 km were traveled at the rate of 40 and 60 km respectively, तो 4 के multiple हैं, वो 40 की speed से दोड़े गए, और 5 के multiple 60 की speed से, actual question है, यह MTS में पूचा गया है, ठीक है, तो 4 के multiple जो हो हैं, वो 40 की speed से, वो मैं लिख दूँ, 5 के 60 की speed से, ठीक है, and between 2 consecutive stretches, he rested for 6 minutes, और 2 consecutive stretches के बीज़े में, उसने 6 minutes का rest लिया है, तो 1, 2, 3, 4, 5, उसने 6 minutes का rest लिया है, 5 बार, what was the average speed in km for the whole journey, पूरी जर्नी के लिए average speed, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरी जर्नी के लिए average speed, total distance upon total time, तो total distance तो 49 km है, यह तो हमें पता ही है, इसको हम तोड़ भी लेंगे, तो total distance तो 49 है, upon हमने total time लिखना है, यह चीज़े भी count करने हैं कि उसने 6-6 minutes rest लिया है, ठीक है, तो क्या यह calculated बनवाएगा, अभी तक तो ठीक ठाक कट रहा है, चलो देखते हैं क्या करवाएगा, ठीक है, तो पहले तो यहां के distance निकालने हैं भाई, फिर speed उसके according आ जाएगी, 11 का multiple है, 5 का multiple, तो 22 को मैं कैसे तोड़ू, अगर मैं 22 को 5 के multiple में तोड़ दूँगा, तो देखो, 5 के multiple में या तो 5 आएगा, या 0 आएगी, देख लेते हैं, 5 और 17 नहीं बनेगी बात, 10 और 12 बन सकती है, 10 और 12, 15 और 7 नहीं बनेगी बात, उसके बाद 20 और 2 नहीं बनेगी तो 10 और 12 हो सकते, कोई और possibility है, क्या 4 के multiple के साथ में देख रहा हूँ, 4 और 18, 8 और 17, 12 और 10 यही आई है, तर चुके 16 और 6, जिस्ट मैं possibility देख रहा हूँ, दोनों जगे पर 4 और 5 के multiple में से एक होना चाहिए, दोनों ने चाहिए, ठीक है, तो यही possibility है, सर यह कैसे हम करेंगे, यह hidden trial से होएगा, ऐसे ही तोड़ के देखना पड़ेगा, इसलिए उसने बड़ी value नहीं दी, सर अगर वो बड़ी value दे देता तो फिर यह arithmetic का question नहीं रह जाता है, तो यह tension मतलो, एक 10 km का distance है, एक 12 km का distance है, यह उसने कितनी speed से travel किया है, यह 10 वाला तो multiple है, 5 का तो यह 60 की speed स चार वाला multiple है यह किया है उसने 40 की speed से, इसको easily हम कर सकते हैं, देखो, उसने यह वाला distance है, यह भी 60 की speed से किया, यह वाला distance है, यह भी 60 की speed से किया, तो overall उसकी कितनी speed से है यहा पर? overall कितनी طرح की speed से उसने distance travel किया है पताओ कितने तरह की speed की सर दो या तो 40 की speed से distance travel हुआ है वह है की नहीं हुआ है अंजी सर 60 की speed से जितना भी distance travel हुआ है उसको इकठा कर दो लेकिन सर बीच में stretches में rest भी लिया है तो वो तो हम count करेंगे ही न average speed निकालना चाह रहे हैं average speed, total distance upon total time easily निकालना चाह रहे हैं तो 40 की speed से, जो भी distance travel किये है मेरे भाई, उनको जोड़ दो 8 और 4, 12 और 12, 24 20 km 40 की speed से, और बाक्की का कितना बज़ गया, 35, 49 है न, 25 बाक्की का 25 km उसने 60 की speed से travel किया, तो यहाँ apply नहीं करूँगा, मैं भी, बढ़ाना नहीं चाहरा मैं काम को, क्योंकि यह बीच में जो time है, वो 6 मिनट में है, उसको भी change करना पड़ेगा, तो total distance is 49 तो यहाँ पर कितना time लगेगा 8, 34, 8, 45, 43, 3 बटे 5, घंटे 5, 25, 5 बटे 12 घंटे distance upon speed यह time है 3 बटे 5, 5 बटे 12, तो total time कितना हो जाएगा, समझे में आगी distance है, time है distance है, speed है distance है, speed है, distance upon speed is equal to time तो 3 बटे 5 घंटे, 5 बटे 12 घंटे इनको मैं जोड रहा हूँ, total time टेकना जाएगा plus में उसने कितनी देर rest किया, वो भी जोड देंगा end में देख लेते हैं, उसने 5 बार rest किया न 1, 2, 3, 4, 5 6 मिनट के लिए यानि कि उसने आद्ध्य घंटे और rest किया clear, पहले इनको जोड रहा हूँ में 12 ती ये 36, पचू पचू 25, 37 और 25 30 और 20, 50 और 11, 61 61 बटे 60 61 बटे 60 और ये 1 by 2 को मैं क्या लिख सकता हूँ 30 by 60 तो ये क्या हो गया, 91 by 60 total distance upon total time क्या आजाएगी total speed पूर इजरने की average speed नमजे में आगी clear है, question मज़ेदार है कि MTS का question है 7 से जाएगा 13 पर 7 से जाएगा 7 पर 420 13 तो ये exact तो आएगी नहीं तो नीचे 13 एक कही है यही वाला होगा फिर यही वाला होगा एक में ये fraction में तेरा option भी इस ती answer ठीक है are we clear here अब एक और concept करेंगा average speed के अंदर बहुत ही मज़ेदार concept एक बार इसको करने की कोशिस करो ठीक है तो 10 मिनट में काम हो जाएगा बाकी सारे questions देखो आपको एक चीज़ बताता हूँ हमने weighted average weighted average इससे पहले आप कर चुके हो मैं इससे पहले करवा चुका हूँ ठीक है allegation तो assume यह किया जाएगा आप वो कर चुके हो इससे पहले वो chapter है weighted average और allegation chapter किया उसके अंदर दो quantity थी quantity क्या थी एक तो ऐसी quantity थी जो represent करती थी average को और एक ऐसी quantity थी जो represent करती थी size of group को मैं कह क्या रहा हूँ एक बार आपकी यादे में ताजा कर दूँ ठीक है वो जरूरी है क्योंकि उसको हम यहाँ पर time and distance के अंदर हम weighted average or allegation लगा सकते हैं लेकिन exactly कहां पर लगा सकते हैं कैसे लगा सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा भी ठीक है देखो अगर मैं आपको यह बोलूँ कि तीन sections है एक दो और तीन ठीक है यहाँ पर बच्चों का average weight average weight यहाँ पर 20 kg है 30 kg है 10 kg average weight और यहाँ पर number of students यहाँ पर 10 हैं फॉर एकजंपल यहाँ पर 20 हैं और यहाँ पर भी 20 है clear है तो दो तरह की quantity होगी क्वांटिटी होगी न एक quantity represent करती है की average कितना है average weight हो, average marks हो, average height हो कुछ भी हो, average एक quantity average को represent कर रही होती है, दूसरी represent कर रही होती है number को कि कितने students है इस average के कितने बंदे हैं इस average के कितने बंदे हैं तो हम क्या लगा सकते हैं हम यहाँ पर weighted average लगा सकते हैं भाई साब कैसे है कि 1 into 20 अगर इन सारे groups को combine कर दें तो कितना हो सकता आपको यह भी लगा हो कि average speed जब हम निकाल रहे थे कि मान लोगों को यह बोले कि 3 km अब ध्यान से मेरी बात को सुनिया का कि 3 km चली 10 km पर आर्शे और 5 km चली 20 km पर आर्शे 3 और 5 भी हटाओ 30 km चले और 50 km चले इतनी इतनी speed से कई बच्चों के दिमाग में यह आया होका न average speed निकाल लिए हैं तो weighted average लगा दूँ सिर्फ ratio matter करता है 0 से 0 का to 3 into 10 5 into 20 and divided by 5 plus 3 लेकिन आप ऐसे नहीं कर शकते क्यों नहीं कर शकते क्यों नहीं कर शकते क्योंकि जब आप weighted average लगाते हैं मेरे भाई अब ध्यान से मेरी बात को सुन लीजेगा तो यह दो quantities का होना जरूरी है एक तो average और एक number of students time speed and distance के अंदर कौन सी चीज़ क्या है distance is equal to speed into time यह तीन चीज़े होती है तो कौन सी चीज़ क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा अभी clear हो जाएगा जब भी आप इन दोनों quantities को multiply करते हैं तो आपके पास हमेशा क्या आएगा तो यहां पर आपके पास क्या आजाएगा आपके पास आजाएगा आपके पास आजाएगा total weight क्यान है कि average weight एक class one है जिसके अंदर 20 के average weight है हर एक student का weight per student यह क्या है average weight है लेकिन exactly बताना चाहोगे तो definition weight per student on equal distribution जब हर एक student में weight बाता चाहे तो ठीक है यह क्या है number of student हर एक student के पास 20 के जी है 10 student है तो total 200 के जी बहार है पूरी class में अब यहां पर कौन सी quantity average को represent करते है देखो speed क्या होती है speed होती है 30 किलोमेटर पर आर कितने किलोमेटर हर घंटे में चले गए अगर पूरे distance को मैं पूरे घंटों में बाढ़तूं माल लो 300 किलोमेटर distance 10 गंटे में चला गया तो speed क्या है speed है मेरे भाई 30 किलोमेटर पर आर अगर मैं पूरे distance को पूरे घंटों में बाढ़तूं तो speed के अंदर किलोमेटर को बाढ़ता जाता है हर एक गंटे में कि हर एक गंटे में इतने किलोमेटर चला हर एक बच्चे का पूरे वेट को सारे वेट को सारे बच्चों में बाढ़तूं तो हर एक बच्चे के आथ में क्या आएगा सारे distance को सारे घंटों में वाड़ दू तो हरे घंटे में क्या आएगा तो speed जो है ये represent करती है average quantity को फीक है ये तो समझे में आगए ये तो हमें पहले पता था पता था नहीं पता था अब ratio हम किस चीज़ का ले सकते हैं हम ratio ले सकते हमेशा number of student का ना कि total का number of student का ये number of student ये किसको represent करती क्योंकि distance से भी आपको बता लगता है ये भी तो quantity है 30 km 10 km per hour की speed से थोड़ा ना वेटा ना ये average speed जो है ये speed with respect to distance होती है with respect to hours होती है per distance होती है per hour km per hour meter per second per time होती है time में बटा जाता है distance को इसमें बटा जाता है time में तो कितने घंटे तक ये speed maintain की कितने घंटे तक ये speed maintain की तो ये है जो represent करता है कि 30 km per hour कितने घंटे तक maintain की ये number of student जो quantity को represent करती है वो ये value है तो अगर मैं आपको बताऊं 30 km अगर बाते हैं उतने समझें नहीं भी आ रही हो न थोड़ा सा टिपिकल अंडरस्टेंडिंग और जनरली ऐसे बता है नहीं जाता है हम आपकी practical अंडरस्टेंडिंग थोड़ी सी deep करना चाहरा हूं जनरली इस्टोप ऐसे cover नहीं किया जाता इससी इसको जहां से बस सुनते रहो अगर मा आपको यह बताऊं कि 30 km 10 km पर आर की speed से travel किये गए हैं 50 km 20 km पर आर की speed से travel किये हैं तो यहां पर आप नहीं लगा सकते लेकिन अगर मैं आपको यह बताऊँ कि एक बंदा तीन गंटे तक त्री आर्स तक 30 किलम्टर पर आर की स्पीड से चला और 2 गंटे तक 50 किलम्टर पर आर की स्पीड से चला तो आप अलिगेसन लगा सकते हो 3 इंटू 30, 2 इंटू 5 बते में 3 प्लस 2 यह जो time है यह represent करता है किस चीज को represent करता है मेरे भाई ratio को यह कि कितने गंटे इस speed से चला कितने गंटे कितने किलोमेटर वाला नहीं और एक और बात जब भी हम इन दोनों को multiply करते हैं तो हमारे पास क्या आता है हमारे पास आती है कुछ भी distance by speed होता है time तो यहाँ पर वो दो quantity आएंगी weighted average में हमेरे जिनका product करके कुछ मिलता हो total cheese मिलती हो तो अगर speed into time करेगा तो कुछ आएगा हाँ distance आएगा इतनी speed पर इतने गंटे चलेंगे तो इतना distance cover हो जाएगा तो ठीक है, तो speed represent करती है average को time represent करता है size को कितने गंटे ठीक है, तो कभी भी allegation लगानी है तो किस पर लगेगी? मालो 30 और 50 की speed पर allegation लगानी है तो जो ratio आएगा वो किस का आएगा? वो time का आएगा ताइम का आएगा? ratio यही आता है na number of student का ratio आता है एलिगेशन हमेशा इनको उपड़ लगेगी सर एलिगेशन आगगे बताऊंगा अटेंशन मतलो ठीक है अभी वेटीड आइब रहे समझ लो बस ठीक है तो कभी भी ऐसा question आए मेरे भाई सिमीप अवरेसी रहे Prix जरुनी मेरेसी रहे यहां पर उसने नो कहलो किलोमटर पर आर कितने डिंस से तक चला यह नहीं बता रुख d todavía ना अगर डिंस सतना पाट्रका रखा उतता तो वही ratio वाली quantity को का represent करता है time मैं 50 भी consider नहीं करूँगा 5, 8, 10 5, 9, 45 plus 8, 8, 2 64 plus 10 into that 72, पटे में 5 plus 8 plus 10, 8 और 5, 13 23, कतम कहानी 100 और 170, 180 184 53, 68 8, किलमेटर पर आर यहीं तो आप distance निकालते फिर time देखते, time को आप किस में कनोट करते, आप गंटों में कनोट करते क्योंकि speed दो किलमेटर पर आर में है time को गंटों में कनोट करते, 5 पटेच से divide करते, जंजट मॉल लेते की नहीं लेते तो यह understanding होनी चाहिए कि नहीं CDS में 2019 में पुचा गया है तरका SSE में पुचह जा रहे हैं पुचह जा रहे हैं, दिखाऊंगा ऐसा question ठीक है, clear है यह बताओ A man traveled with a speed of 40 km per hour for half time, for half distance नहीं बोला, for half time जब वो time के लिए बोल रहा है तो weighted average लगा सकते हैं ठीक है and with a speed of 60 km per hour for remaining half time अगर माँ आपको यह बोलू कि half class कि half class का average weight 20 kg है और remaining half class का average weight 30 kg है तो total class का कितना आप directly इनके बीच के average देकर मार होगे yellow sir 20 और 30 के average 25 half half है ऐसा ही यहाँ पर करना है अगर ratio same है 40 और 60 और 50 answer is 50 जब time है तो आप exactly वही concept यूज कर सकते हो time के according average speed उसने बता रख किया speed half time यानि कि one unit time 40 की speed से one unit time 60 की speed से 1 into 40, 1 into 60 divided by 2 clear yellow SSC में पूछा गया question Hummel drives his car for 2 hours 2 गंटे तक वह 70 की speed से चला 3 गंटे तक वह 80 की speed से चला 1 गंटे तक वह 40 की speed से चला और यहाँ पर तो अब आप common sense भी लगा रहे हो कैसे 2 into 70 करोगे तो क्या आएगा 2 गंटे तक 70 की speed से चला तो सर 140 किलमेटर चलाओ तो उपर क्या आ रहा है total distance आ रहा है नीचे मैं किस से divide करने के लिए बोल रहा हूँ time, time को यह add करके total distance upon total time ही कर रहे हैं वैसे लेकिन easy way से कर दे रहे है कुछ question के अंदर easy हो जाएगा यहाँ पर तो आप उस understanding से कर लो this into this total distance this into this total distance लेकिन जब ऐसे question होएंगे फिर फस जाओगे इसको गंटों में बदल होगे बिना वचाए तो वैसे बदलने की जरूत नहीं है दो इंटू सतर तीन इंटू असी दो सो चालीस प्लस वन इंटू 40 40 divided by total कितने टाइम तक चला इन और दो पांच और एक चाह है इस विल भी दिया आंसर ठीक है 140 और 40 क्या होता है 1806 से काट तो 30 पर जाएगा 40 और 30 सत्तर सत्तर विल भी दिया आंसर option भी क्लियर है जी ये बताओ देखता हूं आप करोगे कि नहीं मजा आ जाएगा संजीव ट्रेवल दा फर्स्ट हाफ अफ दिस्टेंस फ्रॉम इस हाउस तो स्कूल अट इस स्पीड अफ 10 किलोमेटर पर आर तो देखो मैं यहाँ पर अब लिग रहा हूँ total distance total distance में से half यानि कि एक उनिट डिस्टेंस उसने कितनी स्पीड से ट्रेवल किया उसने ट्रेवल किया 10 किलोमेटर पर आर की स्पीड से और इसके बाद उसको total जितना भी time लगना था उस time का अब की बाद डिस्टेंस का half निया time का half total distance का half distance उसने 10 कलोमेटर पर आर की स्पीड से ट्रेवल किया and for exactly half of the remaining time जितना भी remaining time है उसके exactly half remaining time तक वो 13 कलोमेटर पर आर की स्पीड से चला and the rest of the time 17 कलोमेटर पर आर की स्पीड से चला तो एक बार आप सिरफ मैं ये बोल रहा हूँ कि आप सिरफ b से c तक की जरनी को कंसिडर कर लेंगे भाई सिरफ b से c तक b से c तक की जो जरनी है उसमें at the time 13 की स्पीड से चला at the time 17 की स्पीड से चला जब time के हिसाब से देरक्षियों चीज़े हैं तो हम directly average या weighted average यूज़ कर सकते हैं at the time at the time directly average यूज़ कर पाऊगे इसमें तो 17 पलस 13 divided by 2 तो 17 और 13 तीस बटे 2 इस पूरी जरनी के अंदर 15 किलामटर पर आर की स्पीड रही अब पूरी जरनी को देखो a से लेकर c तक की a से लेकर b तक का distance अगर एक यूनिट है तो b से लेकर c तक का distance एक यूनिट है इस distance को 10 की speed से इस distance को 15 की speed से अब distance की drum में आ गई बाते तो अब total distance upon total time इस distance को कैसा माननूं कि 10 से डिवाइड हो जाए 15 से डिवाइड हो जाए 10 और 15 कहान चाहिए 30 को तीस माल लो जी दोनो डिश्टन स को तीस माल लो सिर्फ रेश्योमेटर करता है तो टोल डिश्टन्स हो गया जी साथ यहां से लेकर तक यहां पर दस्तिय तीस तीन गंटे लगेंगे यहां पर पंदरा दूनी तीस दो घंटे लगेंगे टोटल पांच गंटे लगेंगे बारा किलम्टर पर आर की स्पीड आदें दोनों कंसेप्ट को हमने एक में ही मर्ज करके क्वेस्चन बना दिया लियर अच्छी समझ में अगी बात तो भाई बहुत ही मज़ेदा टोपिक के अपरे एक लास थी अपनी आज की उमीद है कि मज़ा आया होगा मैं आपके लिए मैट्स को इंटरस्टिंग बना पा रहा हूंगा और सिरफ मेरा एफट नहीं लगेगा इंटरस्टिंग बनाने में आपका भी एफट ल हैं अधा एे यहर्ण का स्वागत है इस वीडियो के अंदर इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं है इसी ृले इसम्नचकरी का जो concept है तो स्टार्ट करें है यह concept लेक्चर 6 है अपने time and distance का और यह जो topic है कुछ books के अंदर या कुछ जगया पर आपको problems on trains के नाम से भी मिल सकता है लेकिन actual में यह related speed का concept है तो मैं इसको इस नाम से करवा रहा हूँ और time and distance के अंदर ही है तो time and distance के अंदर ही करवा रहा हूँ अलग से topic का नाम problems on trains करवा के नहीं करवाऊंगा कुछ student कोई doubt रह जाता है और उनको यह लगता है कि सर problems on trains नहीं करवाया तो भई यही है problems on trains क्लियर है relative speed को भी मैं दो concept lectures के अंदर करवाऊंगा एक्जक्ट train वाले जो questions है जिन में train की length matter कर रही होगी platform की length matter कर रही होगी वह अगले वाले concept lecture के अंदर है अभी हम जो basics है relative speed के वह पड़ने है ठीक है तो pen और notebook लेकर आजाओ पूरा attention आपने देना है हमेशा की तरह lecture के उपर आप जितना भी time यहाँ पर devote करो उसको fully utilize कर पाऊ पूरा सीख पाऊ और attention मतलो अभी आपको white screen देख रहे हैं मैं आपको black screen के उपर ही पड़ाऊंगा starting में कुछ animation देख ठीक है तो सबसे पहले जो relative speed है हिंदी में इसको साक्षेप गती कहते है यानिकि एक चीज की speed relative in relation with other thing एक चीज की speed दूसरी चीज के relation जैसे मालो एक platform है यह platform है इसके उपर एक बंदा खड़ा है ठीक है और एक train है एक train जा रही है इसको ऐसे मालो train platform के और एक बंदा train के अंदर बैठा है एक अची ड्रोइंग नहीं है वस ऐसे माल लाओ दी और यह बंदा जो है यह यहां पर खाना खा रहा है इसके सामने क्या है के सामने यहां पर रोटी रखी है यह रोटी कहां पर रखी है यह रोटी रखी है ट्रेन में तो और train की speed है 80 km पर रार 80 km पर रार तो रोटी जो है रोटी भी train में रखी है बंदा भी train में बैठा है दोनों train में बैठे है अगर मैं बाहर वाले person की बात करूं बाहर वाले person को यह रोटी या फिर सबसे पहले रहते हैं बाहर वाले person को यह train कितनी speed से मूँ करती दिखाई देगी बाहर व हो रहे हो बाहर वाले परशंप से अंदर वाला सव прин कुटनी स्पीड मोफ हो गया तो उसके सामने से वह दख से संब बन्दा कि टीज निकल गया 70 क्लम्टर पर आर कि वह बी ट्रेन में बैठाए यह रोटी जो है यह कितनी श्पीड मोफ कर गई आ पSalाओ है ट्रेन में अब इस रोटी की स्पीड देखते हैं देखो इस रोटी की स्पीड बाहर वाले बंदे के हिसाब से कितनी है आप बहुत के सामने से रोटी 80 क्लम्टर परार की स्पीड से गई लेकिन इस रोटी की स्पीड इस बंदे के हिसाब से कितनी है जीरो, रोटी इसके सामने भाग तोड़ी रही है, ये रोटी भी 80 km परार की स्पीड से सल रही है, ये बंदा भी 80 km परार की स्पीड से सल रहा है इस रोटी की speed बाहर वाले बंदे के हिसाब से 80 है, 80 km पर अंदर वाले बंदे के हिसाब से 0 है ये बंदा जहां पर है जहां पर रोटी रख दी वहीं पर रख ये रोटी और उसके बंदे के बीच का डिस्टन्स तो कम या ज्यादा नहीं हो रहा जो ट्रेन के अंदर बैठा है उसके साब से नहीं हो रहा नहीं तो रोटी भाग जाएगी तो खाएगा कैसे तो किसी भी चीज की खुद की मलब यह नहीं होती कि इस चीज की स्पीड कितनी है किसी भी चीज की अगर हम स्पीड देखें तो वह हम किसी चीज के रिलेशन में बता सकते जैसे अगर मैं 10 की स्पीड से भाग रहा हूं तो मेरी स्पीड 10 किलम्टर पर आर है उस रोड के हिसा वो रोड वहीं पर रुका हुआ है तो कि अगर मैं एसकेलेटर के उपर जो मॉल के अंदर वो सीधिया होती है अगर मैं उसके उपर भागूंगा और सीधिया निच्च आएंगी तो मैं उतनी स्पीड से मूव नहीं कर पाऊंगा तो हम एक चीज की स्पीड दूसरी चीज के देख सकें इतनी नोलेज हमें होने चीज यह चीज इस चीज के इसाफ से कितनी स्पीड से मूव हो रही है यह चीज इस चीज के इसाफ से कितनी स्पीड से मूव हो यहां पर आपको मैं थोड़ा सा डेमो भी दिखा दू जैसे मालो यह दो बाइक वाले हैं दो दोस्ते हैं आपस में बाते कर रहे हैं आपने विसायद की हो, cycle के उपर ऐसे करते हैं साथ साथ चल रहे हैं, आपस में बाते करते हैं तो दोनों 50 की speed से move कर रहे हैं तो अगर ये दोनों move करेंगे तो देखो इन दोनों के बीच का जो distance है तो घटिया बड़ नहीं रहा वो तो सेम ही रह रहा है एक दूसरे के relation में इनकी speed एक दूसरे के relation में 0 km पर आ रहे हैं वैसे बाकी दुनिया के हिसाब से 50 की speed से चल रहे हैं बट एक दूसरे के बिलकुल साथ साथ जा रहे हैं तो उपर वाले बंदे की speed नीचे वाले की बंदे के relation में उसको बलते हैं relative speed ठीक है इसकी relative speed with respect to him 0 इसकी relative speed with respect to him 0 तो अब हम दोनों केसी देख लेते हैं कि भी relative speed कैसे कैसे होती है अब ध्यान से मेरी बात को सुन लिजेगा माल लो यहाँ पर यह bus है यह bus जा रही है 80 km per hour की speed से bus की speed है भाई 80 km per hour और यह जो बाइक वाला है बाइक वाले की speed है 50 km per hour ठीक है bus भी उधर जा रही है बाइक वाले भी उधर जा रहा है तो यह bus पूरी दुनिया के हिसाब से 80 की speed से चल रही है ये बाइक पुरी दुनिया के हिसाब से 50 की स्पीड से चल रही है एक गंटे में बस कितने दूर जाएगी मुझे एक बात बताओ एक गंटे में सर बस चली जाएगी 80 किलोमेटर और एक गंटे में बाइक वाला कितना जाएगा एक गंटे में बाइक वाला चला जाएगा सर 50 km तो माल लो अभी बस और बाइक वाले ने स्टार्ट किया अभी बस वाले ने स्टार्ट किया बाइक वाले ने स्टार्ट किया एक गंटे बाद की situation पूछ रहा हूँ एक गंडे में बस चलिये जाएगी असी बाइक वाला चला जाएगा तो बाइक वाले के हैसाब से बस कितनी दूर है अभी आप भोलो के सर 30 Kilometer दूर है तो बाइक वाले के हिसाब से तो बस 30 Kilometer यह दूर गयी है उसकी रिलेशन में में कितनी होगी its kilometer पार tuk i keep subtle stairs यहीं से 30 मोत रा गे निकलती रही है में पहले गंदे में 30 क्लों का गउया अगले में फिर 30 क्लियोंकत रह जाएगा इसिक रहो इसको बोलते हैं तो इसको बोलते हैं किया रिलेटिम स्पीड तमज में आ रही है भाद धीरे धीरे मैं पूरा concept clear कर दूँगा अलग लग वे से आपको बताऊंगा फिर हर तरह के equation करेंगे जो से प्रबंद सकते हैं पूरा concept clear हो चलिए जी एक बार इसको देख लेते हैं फिर देखो बसर बाइक मूव कर रही हैं दोनों मूव कर रही हैं यहां से इन्होंने चलना start किया पसकी speed असी है बाइक वाले की 50 है क्या हुआ बाइक वाला भी साथ के साथ चला गया न ठीक है तो यहां पर जब same direction में चीज़े जा रही हो जब same direction में चीज़े जा रही हो तो जो relative speed होती है वो क्या होती है वो होती है difference of speeds कतियों का अंतर जो बस है वो बाइक वाले से 30 km पर आर की ज़्यादा speed से चल रही है तो 30 km पर आर यानि कि हर गंटे में 30 km हर गंटे में 30 km उसे आगी नहीं अगर दोनों 3 गंटे तक चलते रहेंगे एक गंटे में 30 km आगे निकल रही है तो 3 गंटे में 90 km चली जाएगी वालों 3 गंटों की बात है एक तो बंदा ऐसे निकाले कि 3 into 80 240 फिर 3 into 50 डेड़ जो और फिर देखे बस कितनी आगे चली गई 90 आप ऐसे directly देख लो ना कि इनकी स्पीड गये बीच में फरक है 30 km परार का एक गंटे में इसकी स्पीड 30 km ज्यादा है तो हर गंटे में 30 km की लीड देदेगी 3 गंटे 60 km की लीड पांच गंटे 1.500 km की लीड जब चीज़े सेम डारेक्शन में चल रही हो एक दूसरे के relation में उनकी क्या स्पीड है उसके दिफरेंस ओफ स्पीड ते फिर दूसरा एक्जम्पल है मालो मालो एक बाइक जा रही है ये बाइक या गाड़ी मालो इसको गाड़ी मालो गाड़ी ऐसी दिखते है नहीं दिखते है ये जारी है 60 km परार की स्पीड से और इसके पिछे एक और गाड़ी है ये जारी है 61 km प पर हार की स्पीड से पीछे गाड़ी जा यहुंद sonjakit- पीछे वाली गाड़ी याागे वाली को टक्र मार सकती यह कभी भी मार सकते उससे मंधी उसको कॉभी पकड़ी काड़ी नहीं पाएगी उस से पीछे रहती इसको पता है आपको बस तलका सा जटका मैसूस होएगा लेकिन यहीं पर अगर इसकी स्पीड हो जाए भी या 90 तो उसको 30 किलोमेटर पर आर का जटका लगेगा भूत बुरी तरीके से जटका लेगा तो उनकी रिलेटिव स्पीड होती है एक दूसरे का डिफरेंस एक दूसर इसकी स्पीड से जा रहा है और अब इनका एक स्पीड से तकराएंगी तो एक सो तीस की स्पीड से टकराएंगी क्योंकि इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको कवर करने में दोनों ने जोर लगाया है बस भी तेज भाग रही है उदर से बाइक भी तेज भाग रही है दोनों एक दूसरे की तरफ बाग तो दोनों की स्पीड जुड जाएंगी यहां पर जब चीजें ऑपौजिट डायरेक्शन में जा रही हो जब चीजें ऑपौजिट डायरेक्शन में जा रही हो तो जो रिलेटिव श्पीड वहेगी प्ल हुएगि विल बिस सम ओफ स्पीड यह चीज क्लियर है कि नहीं इसके लिए कोई भेंकर मैथमेटिकल एक्स्प्लेनेशन चीए या मैंने कॉमन सेंस आपको एक्स्प्लेन कर दिया इतना क्लियर है कि कैसी लिएर अग्या बढ़ें फिर तो बस यही मैंने यहां पर बताना था रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट क्या है एक बार फिर्शे में लिख देता हूं या फिर्शे में क्यों लिखना हूं ृचından 15 या इचले को लिखने है कि जब सेम डिरेक्श्ن में चीज़े जा रही हूं तो उनकी डिलेटिव स्पीड होएगी डिध्रेंस आफ स्पीड जब वो बजडिट ृष्ञ में जा रही हूं तो उनकी बिलेटिव स्पीड होएगी समाज देए मेरे भाई गये पर इसी के साथ कि स्क्रीन को कर देते हैं और बोलो हम वी तुभी क्वेशन करने स्टार्ट करते हैं है भी क्वेशन के मादें से बहुत कुछ सिह एगे जितने भी दुछ का इक वेशन सा आ सकते हैं सारे सिंक Il रब पहला क्वेशन constable is 114 Meter behind a thief the constable runs 21 Meter the thief runs 15 meter in a minute देखो यह thief है यह उदर भाग रहा है और इदर एक constable है यह उदर भाग रहा है अगर आप यह बोलो कि इसने बता है इनी थीफ किस direction में भाग रहा है constable किस direction में भाग रहा है तो यहां पर एक very very-very normal thief लिया गया है जो कि constable की तरफ तो नहीं भाग गया एट लिश्ट है ये बात तो खुदी अजूम करोगे ना कि thief आगए भाग रहा है पीछ चॉनुटेबल ग़ी इसका उल्टा भी अजूम नहीं करना कि आगए constable भाग रहा है पीछे thief बाग रहा है बिहाइंड दा थीफ, कॉंस्टेबल थीफ से 114 मीटर पीछे, तो थीफ है, उसकी स्पीड क्या है, 15 मीटर पर मिनट, थीफ की स्पीड है 15 मीटर पर मिनट, कॉंस्टेबल की स्पीड है 21 मीटर पर मिनट, यहन की स्पीड होगी, तहे पर मिनट में हो, पर स्पीड में हो, पर हो गई speed तो यहां पर एक चोटी सी बात का ध्यान रखना कि यह जो constable है यह thief को जब पकड़ेगा तो यह कौन सी speed की मदद से पकड़ेगा मालो thief की speed 15 है और constable की speed 14 है तो क्या कभी उसको पकड़ पाएगा मालो normally जैसे होते हैं प्लिस वाले है मोटे पेट वाले उस टाइप का बंदा है तो बहुत ही कम होते हैं उस टाइप का बंदा है 14 की speed से भाग रहा है तो क्या उसको पकड़ पाएगा कभी नहीं पकड़ पाएगा अगर ये भी भागे 15 की स्पीड से तो क्या उसको पकड़ पाएगा कभी नहीं उत्रा ही गयप रहेगा चिलाता रहेगा बस तू रूख तरको मैं बताता हूं गैप कमनी होएगा 114 मिंटर कही रहेगा ठीक है तो ये उस थीफ को पकड़ेगा अगर ये तेज स्पीड से भाग रहे है तो इस कोंस्टेबल को उस चोर को पकड़ने में जो स्पीड हेल्प करेगी वो क्या करेगी जो भी एक्स्ट्रा स्पीड है जो भी एक्स्ट्रा स्पी यह यह 6 meter per minute extra भाग रहा है, तो 6 meter per minute की speed से इनके बीच का जो gap है, जितना वो extra आगे जा चुका उस gap को cover करेगा, इनके बीच का जो gap है उसको एक इस speed से cover करेगा, 21-15, starting में बहुती basic question करवाऊंगा, बहुती प्यार से, आराम से समझाऊंगा, आप अपनी pace per video की speed को बढ़ा य स्टाटिक में तुरह से base बनाएंगा, तो constable ने distance upon speed is equal to time, हमने time निकालना है कि भी कितने minute में पकड़ेगा, तो constable को कितना distance travel करना है उसको पकड़ने के लिए, सर 114 meter, और speed कौन सी use होएगी, 21-15, 6 meter per minute, एक मिनट में 6 meter यह जो extra भाग रहा है न, उसी 6 meter को जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के 114 meter के gap को कम कर ले गाई है, ठीक है, तो 19 सी के 114, तो भाई 19 मिनट लगेंगे, यह 19 मिनट के बाद जोड़ के कुटाई है, ठीक है, clear है, आगे बढ़े, बहुत ही basic question था यह, constable follows a thief who is 200 meter ahead of the constable, thief जो है, अब इसके लिए लिखने की जरूथ नहीं, अमरिकल, thief जो हो 200 meter आके है, ठीक है, तो 200 meter का gap कवर करना है, उसको, कौन सी speed से कवर करेगा, जो भी उसकी speed extra है, relative speed है, ठीक है, constable और thief run at the speed of 8 km पर आर and 7 km पर आर, तो constable की speed कितनी ज्यादा है, एक km पर आर, उसी speed से पकड़ेगा, बोल रहे हैं, कितने time में पकड़ेगा, तो यह different distance upon speed, कितना distance कवर करेगा, constable उसको पकड़ने के लिए, 200 meter, speed कितनी रहेगी, 1 km पर आर, उपर meter में है, यह km पर आर में है, ठीक है, बताना minute में है, तो पहले किसी ने किसी एक unit में तो पकड़ेगे, उपर meter में है, नीचे km पर आर में है, इसको मैं meter per second में बदल दूँ, पहांच बटे अठारा करेगे, ठीक है, उपर meter में हो गया, नीचे speed meter per second में होगी, तो answer आ गया, second में, distance upon speed, time second में, बताना minute में, तो अब 60 से डिवाइड भी कर दूँ, ठीक है, तो अभी minute के अंदर पकड़ते हैं, clear है जी, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको इनको mentally कराने में, जल्दी calculation कराने में, इंटरस्टेड नहीं हूँ, जिस्ट बेस बनवा रहा हूँ फिला, ठीक है, clear, आगे बढ़ो, के policeman saw a thief at a distance of 800 meter and started chasing, 800 meter दूर है thief, policeman can run 53 km in 37 minutes, policeman जो है 53 km दोड़ सकता है 37 minutes में, ठीक है, and the thief can run 53 km in 41 minutes, तो यहाँ पर 37 minutes में 53 km दोड़ रहा है, तो इनकी speed को calculate करने के लिए काफी calculated काम हो गए ना, इसकी speed कितनी है, इसकी speed कितनी है, तो जो relative speed के questions है न, कई equation relative speed के variation से भी किये जा सकते है, कि time और speed के बीच में क्या variation है, एक दूसरे के inversely vary करते हैं, inversely proportional है, मैं बता हूँ का कैसे, 800 meter का gap है, यहाँ पर thief खड़ा है, यहाँ पर policeman खड़ा है, और 800 meter का gap है, दोनों उस तरफ भाग रहे हैं, same direction में thief आ गया के बाग है, तो इसने क्या बता रहा है, इसने बताया है, कि यह 53 km 36 minutes में भाग रहा है, यह 53 km 41 minutes में भाग रहा है, तो same distance, same distance, यह अलग-अलग time में कर रहे हैं, तो जिसकी ज़्यादा speed है, distance constant है distance constant है ना भया, ठीक है, तो speed को मैं compare कर रहा हूँ, यहाँ पर police की thief, police की speed और thief की speed, इन्होंने बताया है हमें time, time बताया है कि यह 53 km को police वाला 37 minutes में कर शकता है, police वाला time मैं compare कर रहा हूँ, और यह जो चोर है, यह थीफ है, यह कर शकता है मैं आपको यह दिखाना चाहरा हूँ, क्योंकि हम यह भी आगे use करेंगे, अगर समझने में थोड़ी सी दिक्कत होए, कि मुझे कैसे पता चले गए, इन चीजों की tension मतले ना, मैं हूँ ना, यह चीज़े सोचने के लिए, ठीक है, चलिए जैखते हैं, तो, इनकी speed का जो भ स्पीड ने है, 41-37, ठीक है, तो, यह भागा, उसी time पर यह भागा, इसने यहां पर इसको दबोच लिया, तो, same time के लिए भागे दोनो, हंजी सर, same time के लिए भागे, मैं दूसरी situation से compare कर रहा हूँ, अभी इसको हटा दो, same time के लिए भागे, तो, ठीक है, जिसकी speed ज़्या कवर किया, थीफ ने 37 unit distance कवर किया, पुलिस वाले ने कितना extra distance कवर किया है, 41-37, गैरा में साथ गए, 4, 4 unit, इस 4 unit की value 800 है, 4 का double heart, पूछ क्या रहे है, find the distance ran by thief, थीफ ने कितना distance run किया था, पकड़े जाने से पहले, तो, यह 4 का 200 गुना है, 37 unit उसने distance run किया था, 37 का 200 गुना इस question करवाया है, इससे ड्रीएगा मत, ऐसे मत सोच लिएगा कि relative speed में tough question आते है, ठीक, जिस्ट एक misleading इस question करवाया है, यह लो, यह बताओ points A and B are 70 km apart, उन्हें highway, A और B 70 km apart हैं एक highway पर, ठीक है एक car starts from A and another from B at the same time, एक car यहाँ से चलती है, एक car यहाँ से चलती है और यह 70 km का जो distance है, यह 7 गंटे में पूरा कर लेते हैं, 7 गंटे में, ठीक हैं, तो, एक car यहाँ से चल रही है इस तरफ, और एक car यहाँ से चल रही है इस तरफ if they travel in the, अच्छा, same direction बोल रहे हैं, ओ, sorry, same direction में जा रहे हैं, यह car उस तरफ जा रही है, यह car उस तरफ जा रही है एक car starts from A and another from B at the same time, if they travel in the same direction, they meet in 7 hours इसने यह नहीं बताया, उधर जा रही हैं, या उधर जा रही हैं, तो, ठीक है, क्या ही फरक पड़ता है, देखते हैं, मतलब यह पूछना नहीं चारा होगा वो, ठीक हैं, तो, जब चीजे same direction में चल रही होती हैं, तो, they meet in 7 hours, they meet in 7 hours का क्या मतलब है, यहाँ पर जो car चल रही है, यह चल रही होगी, और पीछे वाली car ने आकर इसको कोई न कहीं पकड़ा होगा, तब ही मिलेंगी, इस वाली car की speed ज्यादा होगी, ठीक है, तो, पीछे वाली car ने, यह जो 70 km का distance है, इन दोनों के बीच में, 70 km का हैं, तो, बीच का gap कवर करने के लिए कौन सी speed यूज होती है, उनका difference, same direction में जा रहे हैं, तो, इनके बीच का जो 70 km का gap है, यह इनोंने 7 गंटे में कवर कर दिया, 70 km का gap, यहने की 10 km per hour, यह इनकी speeds का difference है, जब same direction में जाएंगी, तो, इनके बीच का यह जो gap है, यह कवर होएगा, दोनों की speed के difference है, जब opposite direction में ऐसे आएंगी, तो, दोनों एक दूसरे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो, speed का sum use होएगा, वहने की, दोनों की speed का difference है, 10 km per hour, यह बोल रहे हैं, if they travel towards each other, लेकिन अगर एक दूसरे की तरफ आएं, तो, वो एक घंटे में मिल जाती हैं, इस 70 km का distance मिल कर एक घंटे में, यानि की, दोनों की speed का sum है, 70 km per hour, यह दोनों की speed का sum है, तो, 70 km को ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ दो, जिसके बीच में, 10 का फरक हो, 30 और 40, अगर यह 40, 30 दे देता, 30, 40 दे देता, तो, इसको बताना पड़ता है, कि यह किस direction में गई थी, same, यहाँ पर answer का हो जाएगा, option B, 304, टीक है, इवा ताहिए है, the distance between two persons, A and B, 600 km, when they start moving toward each other, they meet in 12 hours, A और B है, उनके बीच में 600 km का distance है, 12 घंटे में, एक दूसरे को मिल लेते हैं, जब दोनों एक दूसरे की तरफ आए, यहने कि दोनों मिलकर, 600 km का distance, 12 घंटे में cover कर लेते हैं, तो दोनों की speed का sum एक दूसरे की तरफ आएंगे तो speed का sum use होएगा तो 50 km per hour की speed है दोनों की मिलकर दोनों की speed का sum है If A started moving 5 hours after B अगर A B से अगर वे एक दूसरे की तरफ मुझ करना स्टार्ट करते हैं तो वो 12 गंटे में मिल जाएंगे लेकिन आगे इनोंने क्या बता है अगर A started moving 5 hours after B A जो है वो B से 5 गंटे बाद मुझ करना स्टार्ट करे मालो यहाँ पर B है यहाँ पर A है A 5 गंटे बाद मुझ करना स्टार्ट करे तो स्टार्टिंग के 5 गंटे तो B अकेला ही चलता रहेगा तो मालो 5 गंटे में B यहाँ पर आ गया अब A ने भी मुझ करना स्टार्ट किया है अब A उधर मुझ कर रहा है B इधर मुझ कर रहा है अब दोनों मिल कर मुझ कर रहे हैं तो B की अकेले की स्पीड हमें नहीं पता लेकिन हमें यह पता है कि दोनों की स्पीड का सम क्या है दोनों की स्पीड का सम है 50 km पर आर जब दोनों मुझ करते हैं तो 50 km कवर कर लेते हैं मिल कर एक गंटे में अब उसमें से 25 यह 25 यह 30 यह 20 यह वहमें नहीं पता अगर भी 5 गंटे बाद चलना स्टार्ट किया तो दे मीटिन नेक्स्ट टैना अर्ष्ट अगले 10 गंटे में यह मिल लेते हैं यानि कि अगले 10 गंटे में यह कहीं न कहीं मिल लेंगे इसका मतलब क्या है यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये 10 गंटे में cover करते हैं तो 10 गंटे में कितना distance cover करते होंगे एक गंटे में दोनों मिलकर 50 km cover करते हैं तो 10 गंटे तक दोनों चलते रहे तो 10 गंटे में 10 into 50 इन्होंने 500 km का distance travel किया होगा total A और B के बीच में distance है 600 km जहां पर A खड़ा था और जहां पर पहले B खड़ा था ये 500 km का इन्हों ने इन 10 गंटों में कवर किया है तो बाग की 100 km इन्हों ने यहां पर कवर किया हुएगा किसने B ने अकेले ने यहां से यहां तक तो B ने 5 गंटे में A कवर किया तो B की स्पीड कितनी है 5 से जाएगा सोबटे पांच है नहीं कि 20 km पर आर स्पीड है जी B A की स्पीड कितनी है दोनों का सम 50 है तो A की स्पीड हो जाएगी 30 km पर आर जिसकी भी पूछेगा आप बता दो find the speed of B that is 20 km पर आर ठीक है clear है जी देरे देरे आपका base बढ़ाऊंगा देरे देरे questions का level बढ़ाऊंगा तकि आपका confidence बढ़े आपकी समझ बढ़े आप कर पाएं इना वज़ड रहे नहीं और समझ में आए the distance between two cities A and B is 330 km दो cities है A और B हैं इनके बीच में जो distance है वो 330 km का है ठीक है a train starts from A at 8 a.m and travel towards B at 60 km एक train यहां से 8 बज़े चलती है और short की speed से चलती है इसे ठीक है यह 8 बज़े है another train starts from B at 9 a.m एक दूसरी train है जो 9 बज़े चलती है और 75 की speed से चलती है travel towards A यहां पर मैं exactly 9 बज़े 9.00 75 km पर आ रही है नहीं लिख रहा इतना लिखने का time नहीं होता अपने exam में कि हम सजा कर लिए कि वहां पर painting नहीं बनानी question को solve करें at what time do they meet तो हमने तो relative speed पड़ी है तो 8 बज़े यह चला 9 बज़े यह चला तो relative speed तो तब काम आएगी जब दोनों चल रहे हो ठीक है तो यह तो 9 बज़े चलेगा तो पहले इसको चला दो 8 बज़े एक घंटा यह आठ बज़े यह तो चल पड़ा है वो चले आ ना चले इसको कोई मतलब नहीं है तो 9 बज़े तक यह कितना चल पड़ेगा 9 बज़े तक इसकी speed है 60 km पर आर एक घंटे में यह तो 60 km कवर करतेगा जी यह लो जी 60 km कवर करते है इसने एक घंटे में अब यह यहाँ पर खड़ा है बंदा यह 60 की speed चे जा रहा है वो 75 की speed चे आ रहा है अब दोनों मिलकर इस distance को कवर करेंगे वे बोल रहे हैं कितने ताइम पर मिलेंगे तो distance बचा कितना है 60 तो इसने कवर कर दिया अब 9 बज़े की बात है 9 बज़े तक यह तो 60 km चल चुका है तो 330 minus 60 total distance कितना बचा है 270 अब इस 270 km को दोनों मिलकर कवर करेंगे इसकी speed 60 है यह 60 की speed से बढ़ रहा है यह 75 की speed से दोनों की speed का sum है क्या है opposite direction में आ रहे है speed add होएगी 135 की speed से कवर करेंगे 270 km तो इनको 2 गंटे लग जाएगे और यह बात थी 9 बज़े की तो 9 और 2, 11, 11 बज़े मिलेंगे 11 बज़े मिलेंगे ठीक है अगर वो यह पूछे कि भाई कितनी दूर मिलेंगे तो देखो 9 बज़े के 2 गंटे बाद मिल रहे है 9 बज़े यह चला था 9 बज़े के 2 गंटे बाद यह जहां पर भी मिलेगा एक गंटे में 75 km चलता है तो 2 गंटे में यह 500 km चल चुका होगा तो 20 से 1500 km दूर मिलेंगे अगर यह पूचे सर ए से कितरी दूर मिलेंगे तो घटा दो 330 में से 1500 330 में से 1500 घटा दो या फिर आप यह देख लो 11 बज़े मिले हैं यह 11 बज़े मिले हैं न यह 8 बज़े चली थी ट्रेन 11 बज़े तक चलती रही यहां कि इस ट्रेन को तीन घंटे चलना पड़ा 60 की स्पीड से 60 थी यहां से 120 km दूर मिलेंगे अगर डिस्टन्स पूच ले तो ठीक है यह बताओ ट्रेन ए लेफ्ट डेल्ली टु एमदाबाद अट 8 एम विद ए स्पीड उप 40 km पर आर और यहां पर जब भी मैं डायग्राम बनाऊँगा तो मैं डिटेल में लिखूंगा तो मैंने आपको समझाना है आप विद प्रेक्टिस अपने अकोर्डिंग कितना कम लिखना है, कितना ज्यादा लिखना है वो आपको सीख जाएंग मैं जब भी लिखूंगा एक प्रोपर फॉर्मेट में लिखूंगा ताकि आपको भी चीज़े लिखने आजाएं जब आपको वेस्टन सोल करेंगे तो कि स्टूडेंट्स भी जहां से सीखते हैं कोई भी बन्दा वो उन्हीं चीज़ों को इमिटेट करता है बाई डिफॉर्ट तो मैं एक प्रोपर फॉर्मेट में लिखूंगा तो आप भी लिख पाएंगे ठीक है अच्छर गुम रहा है आपे ट्रेन ए लेफ्ट डेली टो एमदाबाद एट एट एम ये दिल्ली है एमदाबाद है ठीक है ट्रेन ए जो है मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि आठ बजे और यहाँ पर लिखूंगा एक तरफ मैंने टाइम लिख दिया एक तरफ इसका इसकी स्पीड लिख दूँगा मैं अंदर की तरफ स्पीड लिखता हूँ चालिस की स्पीड से उधर जाएगी आठ बजे चली ये मैंने ट्रेन का नाव लिख दिया अनदर ट्रेन बी लेफ्ट देल्ली फोर एमदाबाद तो दूसरी ट्रेन बी ने भी देल्ली को छोड़ा है एमदाबाद के लिए अगर मुझे लग रहा है कि जरूत होगी थोड़ा सा लेंदी क्वेशन है एक जगह है ब्रोडा जहां पर ये जो ट्रेन है ये इसको ओवर्टेक करेगी जो टू एमदाबाद के बीच में जो डिस्डशन है अगर वह वा पांच उनिट है तो देल्ली और ब्रोडा के बीच में दो यूनित है वह यह बोल रहा है यहांपर दि apprendre दो यूनित है यहांपर दिस्टेंस को लिखने की मेरी आदे तो उपर लिखने की क्योंकि distance को divide करना पड़ता कई बार चीज़ों से ठीक है यह distance दो यूनिट है यह distance तीन यूनिट है find the distance between Delhi and Ahmedabad Delhi and Ahmedabad के बीच का distance बताओ तो बहुत easy है तो देखो एक बार इसको भूल जाओ आप सिरफ यह ध्यान रगो कि यह train यहाँ से 8 बजे चली थी और दूसरी train इसके बाद चली थोड़ी देर बाद और उसने इसको यहाँ पर पकड़ लिया यहाँ का distance मिल जाएगा 2 unit तो आगे काई मिल जाएगा 3 unit वो तो क्याई बात है अभी देखते हैं तो train A कितने की speed से चल रही है सिरफ यह देखो relative speed देख रहे हो ना तो आप यह देखा गरो कि यह वाली जो train है जिसने दूसरी train को पकड़ा है वो कितनी देर बाद चली आप इस train ने चलना start किया यह train जब उस train को पकड़ेगी तो कौन सी speed से पकड़ेगी जो इसके पास extra speed है उसकी मदद से जो difference है same direction में चल रहे है तो 60 minus 40 20 देखो यह तो है distance दोनों के बीचे में distance है यह speed जिस speed से वो distance cover होगा तो time आ जाएगा कितने time में distance cover होगा 10 बजे के बाद 10 बजे चलना start करेगी ना 10 बजे तक उसने 40 into 2 80 km का gap डाल दिया अब उस gap को यह 20 की speed से cover करेगी 60 minus 40 20 तो इसको बाइस अब 4 गंटे लग जाएंगे 4 गंटे में उसको दवोच लेगी आपर ब्रोड़ा तो यह 4 गंटे में कितनी दूर जा सकती है 60 into 4 240 यह 240 km है जी हमने बताना है दिली से अमदाबाद की दूरी जब 2 unit की value 240 120 गुना है तो 2 प्लस 3 5 unit की कितने होगी 5 into 120 600 clear बहुत ही easy equation इसमें कोई दिक्कत नहीं है इसको एक और trick के से कर सकते थे मैं आपको बता रहा था variation से भी कर सकते हैं सारे equation ऐसे भी कर सकते हो देखो यह 8 बजे चली है 10 बजे चली है 40 की speed से चली है 60 की speed से चली है इसने इसको परोड़ा पकड़ लिया तो दोनों ने distance तो same travel किया है यह भी यहां से यहां तक यह भी यहां से यहां तक आप भो लगए जी हां सर डिस्टंस तो same है अगर distance same है दो train है अपनी A और B तो speed और time का ratio उल्टा होएगा speed का क्या ratio है इसकी speed 40 है इसकी 60 है 2 is to 3 है तो time का ratio 3 is to 2 होएगा यह ratio है actual में इनके time के बीच में कितने का फ actual में 2 है तो 2 ती है 6 6 गंटे actual में लगे है train A को और दो दुनी च्यार च्यार गंटे actual में लगे है train B को यहां से यहां तक पहुंच या तो इसके 6 गंटे लगा लो 6 into 40 240 या इसके 4 गंटे लगा लो 4 into 60 240 distance तो जी उतना ही रहेगा बाकी 5 उनिट आप बता दोगे तो कैसा डेवलप होईगी ठीकर शिरफ यह नहीं बताया जा सकता आपको यह बेस्ट मेतल है शिरफ यह रटलो कोई ऐसे टोपिक होते हैं जिनमें समझ डेवलप करनी होती है ठीक है अब बॉय स्टाटेड फ्रोम इस हाउस बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा इसपीड जो है वो एक गंटे पंद्रा मिनट बाद निकला स्कूटर पर ठीक है अलोग दा सेम पाथ और गोट हिम एट वन थर्टी पीम और डेड़ बजे उस बंदे को पकड़ लिया उसका बड़ा भाई निकला तो इसका मतलब यह है कि तो बड़े भाई की स्पीड चाहता है तो वो बंदा पहले कितनी देर तक चल चुका था बड़ा भाई चला उससे पहले वो एक गंटा 15 मिनट चल चुका था यानि कि 1 1 by 4 आर्ष यानि कि 5 by 4 आर्ष तो 5 by 4 आर्ष में वो कितनी दूर गया होगा 5 by 4 into 12 के स्पीड है इतनी दूर वो चला गया होगा यह डिस्टंस है इसको कैलकुलेट करो या मत करो यह डिस्टंस है इतनी दूर वो 5 पटे 4 गंटे में चला गया दस एम और वो एक तीस के बीच में कितने का फरक है यहाँ पर है जी या फिर उसको भी जोड़ ही लेते हैं कई मैंचे कन्फ्यूज हो जाएंगे मैं उसको बाद में गटाने वाला था ऐसे ही जोड़ जो दस एम पर वो छोटा भाही निकला उसके एक गंटे पंदरा मिनट बाद याने की ग्यारा बज़ के पंदरा मिनट पर बड़ा भाई स्टार्ट हुआ घर से निकलना ग्यारा बज़ के पंदरा मिनट पर उसने एक तीस पर पकड़ लिया तो ग्यारा पंदरा से एक तीस के विच में यहनि कि च्यार दुनी आट वर एक 9 बटे 4 आर्ष में यह distance इतने time में cover कर दिया 9 बटे 4 आर्ष में distance upon time speed speed आजाएगी ना 4, 4, 3, 3, 9 3, 12, 20 बटे 3 km पर आर यह किसकी speed है जी इतने distance को इतने time में cover कर दिया यह जो gap था जो उन दोनों भाईयों के बीच में जो gap था जितना छोटा भाईय आगे निकल गया था उस gap को इस बड़े भाईय ने cover किया इतने time में तो जो बड़ा भाई उस gap को cover करेगा वो किस speed से cover करेगा उनकी speed का जो difference है बड़े भाईय की speed जितनी ज्यादा है उस gap से तो छोटे भाईय से इतनी ज्यादा है बड़े भाईय की speed का है 12 और बड़े भाईय की speed के है तीन चीक के अठारा, शिक्स टू बाई त्री जादा है, तो बारा उट्च है, अठारा टू बाई थ्री है बड़ा भाई अपनी स्पीड से नहीं करेगा, छोटा भाई भी तो मोग कर रहा है, यह अठारा दो भुटे एक सो भी आसी प्टे तीन नहीं है ठार दो प्टे तीन है बड़ा छोटा भाई भी तो चल रहा है बड़ा भाई जितनी भी उसको एडवांटेज स्पीड में उससे कवर करेगा जो उनकी स्पीड के भी इसका डिफरेंच है उससे कवर करेगा सेमड़ डारेक्शन में दोन नहीं होग रहे हैं एक तो हमने ऐसे कर लिया दूसरा आप इसको ऐसे भी कर सकते हो बाई रिलेटिव मलब variation वाले से ठीक देखो variation वाले से कैसे करें ज्यादा तरक्रेशन हम कर सकते हैं ओके तो एक गंटे पंदरा मिनिट बाद वो चला है ठीक है देखो छोटा भाई यहां से चला और वो चल रहा था चल रहा था बड़ा भाई थोड़ी देर बाद चला तब तक छोटा भाई यहां पर था और यहां पर उसने पकड़ा यह elder brother है यह younger brother है और यहां पर उसने younger brother को पकड़ लिया तो कुल मिला कर younger brother चल रहा है चल रहा है चल रहा है चल रहा है बड़ा भाई कुछ धेर बाद चला लेकिन चल रहा है चल रहा है चल रहा है यहाँ पर पकड़ लिया दोनों ने distance तो same है कबर किया है घर से कुछ दूर जा कर पकड़ा है छोटा भाई भी वहाँ पर पकड़ा गया बड़े भाई ने उसको पकड़ दिया, distance दोनों ने same travel किया है, तो अगर distance same travel किया है, तो इनके speedo time का ratio, universally proportional होएगा, तो this is younger brother, this is elder brother, तो time के बारे में उसने बताया है, छोटा भाई कब चला, वो चला सर 10 बजे, पकड़ा कब गया, 31 पर, तो 10 बजे से 31 तक वो चलता रहा था, तो कितनी देर हो गई यहाँ पर, 10 से 31 तक हो जाएगी, सड़े 3 गंटे, तो छोटे भाई को लगगे, सड़े 3 गंटे, यानि कि 7 by 2 hours, इस distance को कवर करने में, बड़े भाई को कितना time लगा, छोटे भाई को 7 by 2 hours लगे, लेकिन बड़ा भाई उससे 5 by 4 hours लेटर निकला था, एक गंटा 15 मिनट बाद में निकला था, तो उसका इतना time कम लगा, तो भी देख लेता हूँ मैं, इसको मैं बोल देता हूँ, 14 बटे 4, 14 में से 5 गे, 9, 9 बटे 4 गंटे, ये इनके time का ratio, इनकी speed का क्या ratio होएगा, मैं जस ratio निकाल लेता हूँ, 2 धुनी 4, 14 is to 9 time का ratio, तो 14 यूनिट की value क्या होएगी, वही answer हो जाए, clear रेजी, ठीक है, इसे भी कर सकते हैं, equation बताओ, the driver of a car which is traveling at a speed of 75 km per hour, locates a bus 80 meter ahead of him, a car का बंदा है, car में बैटा है, 75 km per hour, speed से चल रहा है, एक bus उस से 80 km आगे, traveling in the same direction, after 15 seconds, he find that the bus is 40 meter behind, what is the speed of the bus, देखता हूँ, अब बता आप आओगे, देखो, पहले वो बस से कितना पीछे था, पहले वो बस से 80 meter पीछे था, बस भी अपनी speed पर चल रही है, वो बंदा भी अपनी speed पर चल रहा है, उसने एक bus देखिए, 60 meter आगे एक bus है, ठीक है, बस भी चल रही है, वो बंदा भी चल रहा है, 15 second बाद क्या हुआ, बस जो है, वो 40 meter पीछे है, तो वो बंदा खुद बस से, वो जो car थी, वो बस से 80 meter पीछे थी, और आज के time वो car, अब के time, वो 40 meter आगे है, 80 meter पीछे से 40 meter आगे आगी, तो 120 meter का distance cover नहीं किया, बस खड़ी नहीं थी, बस भी चल रही थी, बस भी चल रही थी, बस खड़ी नहीं थी, बस भी चल रही थी, 120 meter का total distance उसने cover नहीं किया, उसने bus के comparison में 120 meter distance extra cover कर लिया, बस भी चल रही है वो भी चल रहा है वो 80 मीटर पीछे है वो 80 मीटर के गैप को कवर किया और 40 मीटर का गैप उसने डाल दिया बस भी तो चल रही है तो उसने एक्सट्रा कवर कर लिया बस ने जितना चला उससे एक्सट्रा 120 meter कवर कर लिया, extra क्यों कवर कर लिया, कैसे कवर कर लिया, हिमत कैसी हुई उसकी, speed जाए जाना वाई, और कौन सी speed से किया हुईगा, जो भी speed का difference है, same direction में जा रहे हैं, उसकी speed जितनी ज्यादा है, जो gap है, उससे cover किया हुईगा, यह extra उसने distance कवर किया, कितने time में cover किया, तो यह आ जाएगी, extra speed, उनकी speed का gap आ जाएगा, extra speed के कान, जो उसने distance extra travel किया है, बटे में time कितना है, 15 second, 8 meter per second, यहाँ पर यह जो आ रही है, यह मत सोचना car की speed है, यह उन दोनों की speed का difference है, car की speed इतनी ज्यादा है, हर second में 8 meter distance ज्यादा cover कर रहा है, तभी तो 15 second में 120 distance ज्यादा cover कर दिया, उसके comparison में, तो car की speed इतनी ज्यादा है, what is the speed of the bus, तो पहले, इस में पूछे इसने, किलोमेटर पर आर में, तो इसको में किलोमेटर पर आर में निकाल लेता हूँ, अठार अपटे 5 से गुना कर दूँ, ठीक है, अठार अठे, उपर निचे 2 से भी गुना कर दूँ है न, ठीक है, अठार अठे, 244, 248, 28.8 किलोमेटर पर आर, car की speed इतनी ज्यादा है, car की speed है कितनी 75, तो बस की speed कितनी है, यह घटा दो, ठीक है, जी, seasonal tier 2 का question है, ठीक है, और ऐसा कुछ नहीं है कि tier 2 के question होते हैं, tier 1 के question होते हैं, MTS के CHSL के हैं, यह कहने की बाते हैं, एक tier 2 का question उठा के MTS के pre में पूछते हैं, आप क्या कर लोगे, क्या करोगे, और case करोगे, तो आप ही logical होगे, question नहीं पूछ सकता बन्दा, question के उपर कोई ठपा लगा है, कि यह question तो ऐसा ही हो सकता है, नहीं, actual में भी ऐसा SSC कोई discrimination नहीं करती, तो TCS पर बनाता है, TCS या कोई भी agency ऐसा description, discrimination नहीं करती, एक exam के question, दूसरे exam में पूछे जाते हैं, बस exams का tempo सेम होना चाहिए, tempo का मतलब यह नहीं कि tempo में बैट के जा रहे होना थे, tempo nature सेम होना चाहिए, ठीक है, यह बताओ, 3 trains A, B and C, left Delhi to Mumbai and travel in the same direction at the speed of 40, 60, 80 km per hour respectively, same direction में सारे travel कर रही है, train B starts 2 hour after A, if both train B and C overtake A at the same instant, देखो, okay, 3 trains A, B and C, left Delhi to Mumbai, travel in the same direction, इसने कुछ बतायाएगा, how many hours after train A did start, ठीक है, उसने हम पर बताया है कि A कितने बाद C ने start के, यह मैं सोच रहा था कि एक अठे थोड़ी start करेंगे, तो हुआ क्या, देखो ज़रा ध्यान से, train A जो है, वो 40 की speed से चल रही है, train B जो हो, 60 की speed से चल रही है, train C जो हो, 80 की speed से चल रही है, यह दिख रहा है, इसके बीच में लाल, पुरासा गंदा ही, इलेवाले पर लिखते हैं यार, ठीक है, यह 40, 60, 80, ऐसे महान लेते हैं, दिल्ली, मुंबई, हमें personally ही लिखना पड़ेगा, यह 40 की speed से चल रही है, यह 60 की speed से चल रही है, यह 80 की speed से चल रही है, और यह बोल रहा है कि train B जो है, वो A से 2 घंटे बाद चल लेगा, आपको हाला कि इस question के अंतरे diagram बनाने के जरूरूत नहीं है, बट मैं समझाना चाहरा हूँ, ठीक है, train B जो है, वो A के 2 घंटे बाद तो 2 घंटे तक A ने कितना distance कवर कर लिया हूएगा, 2 घंटे में 40 into 2, 80 किलम्टर दूर चली गई होगी, 80 किलम्टर का gap डाल दिया, अब इस gap को B किस speed से कवर करेगी, B कवर करेगी, 20 के 2 घंटे बाद चल रही है, अब B चल रही है, और gap देख रही है, 60 किलम्टर के डाल रह अब ये क्या बोल रहे है, ये बोल रहे है, कि बोथ train B and C overtake train A at the same time, तो A पहले चली गई थी, तो उसको B और C नहीं कठा और टेक किया, यानि कि जिस वक्त यहाँ पर B पहुंच गई थी, उसी वक्त यहाँ पर C पहुंच गई थी, अब ये बोल रहे है, कि C जो है, वो A के comparison में कितनी लेट चली, तो देखो, B को कितनी देर होगी चलते हुए, तर 4 गंटे हो गए, 4 गंटे में उसे ने उसको पकड़ दिया, B की speed कितनी है, तर 6 है, तो 6 into 4, 240, तो 240 km distance ला होगा B ने, 4 गंटे में, 240 km के बाद पकड़ा उसको, ठीक है, C की speed is C है, C को 240 km distance लने में कि पहुंची है, B यहाँ पर 4 गंटे में पहुंची है, और A यहाँ पर कितने गंटे में पहुंची है, इससे 2 गंटे ज्यादा लिये हैं, उसने, बिकोज यह 2 गंटे बाद चली थी, 6 गंटे में पहुंची है, तो देखो, यह 3 गंटे में पहुंची है, वो 6 गंटे में पह इसको तो तीन ही लगते हैं तो एक एक कितनी देर बाद पहुंची है थी तीन गंटे बाद एक और त्रिक के से बता दू इसको अच्छा लगेगा फिर देखो हुआ क्या दिल्ली से situation को समझने कोशिस करिएगा दिल्ली से मुंबई जा रहे हैं यहां से A चली B चली C चली कितने भी चले तीनों कहीं न कहीं पर मिले हैं तीनों एक टाइम पर तो तीनों ने डिस्टन्स कितना कवर किया तीनों आगे पीछे चले कोई एक मिनट बाद चले कोई दो मिनट बाद चले परकी नहीं पड़ता तीनों ने डिस्टन्स तो सेम कवर किया है हां जी सर तो speed का ratio हमें पता है time का ratio पता चल जाएगा तो speed का ratio है जी speed है 40, 60, 80 अगर मैं ratio निकालूँगा तो ratio होएगा 2 is to 3 is to 4 जो की मैं लिखना नहीं चाहरा तो time का ratio क्या होएगा 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4 उल्टा होता है न तो 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4 सारे ratios को मैं किस से multiply करूँगा 4, 3 और 2 के LCM से 12 से तो 2, 6 के 12 3, 4 के 12, 4, 3 के 12 ये ratio आगया time का अगर इसको A को 6 unit time लगा है तो B को 4 unit time लगा है तो C को 3 unit time लगा है और उसने क्या बता रखा है भाई साब ने उसने बता रखा है A और B का जो time है उनके बीच में 2 गंटे का gap है देख लो train B starts 2 hours after A train B ने 2 गंटे बाद start किया था फिर भी तो पहुंच गई है दो गंटे का gap है ratio में कितने का gap है जी 2 का असली में कितने का gap है जी 2 का यानि कि असली चीजे ratio के बराबरी है यानि कि इसको actual में 6 गंटे लगे हैं वहाँ जाने में इस question को ऐसे भी कर सकते हैं आगे बढ़ूँ फिर उसी equation के type जैसा equation है जैसा last वाला था 3 trains A, B and C left Delhi to Mumbai and travel in the same direction तो फिर मैं इसी वाले method से कर लेता हूँ है यही easy है वो तो मैं relative speed आपको समझाना चारा था इसी से कर लेंगे 3 trains A, B and C left Delhi to Mumbai and travel in the same direction इसी speed पर यह चल रही है ठीक है km per hour respectively travel B start 2 hours after A train आएगा train B starts 2 hours after A तो देखो 3 train है ABC इनकी speed का ratio है 40, 60 और S यह मुझे पता नहीं क्या है तो उसका मुझे ratio भी नहीं पता इसको consider नहीं करते हैं लिखा रहे हैं थे हैं बस तो इन दोनों की speed का ratio है 2 is to 3 तो इनके time का ratio होएगा 3 is to 2 इसके बारे में मुझे नहीं पता उस भी claim नहीं कर रहे हैं उसको अटा दो का है actual में 2 का है तो 2 ती एच्छे 6 गंटे तक train A चल रही है 14 गंटे तक train B चल रही है तो total distance speed into time से आजाएगा 6 होगे 24 240 km का distance है जब जाकर सारी train मिली है इसलिए questions ऐसा ही है तो यहाँ से निकाल वे है यहाँ से निकाल वे एक ही बात है 240 km का distance है और इन्होंने क्या बताया था को information missing है क्या C के बारे में कुछ तो बताना पढ़ेगा train B starts 2 hours after A and train C starts 2 hours after B train C जो है वो B से 2 गंटे बात चली 2 गंटे बात चली तो उसको 2 गंटे कम मिले होंगे उस जरनी को cover करने में ना तो train B को 4 गंटे लगे हैं तो train C 2 गंटे में पहुंच गी वहाँ पर 2 गंटे में पहुंच गी 2 गंटे बात चली थी total distance कितना है 240 km 6 into 4 240 240 km इसने 2 गंटे में cover कर लिया 240 बते 2 इसकी speed 120 km पर आ रहा है वो तेज चल रहा है बंदा this guy is moving too fast clear तुझे देर बैठता हूं आप इस question को करो वीडियो को भी न पोज किये करो मैं एक बार आदी मिनट का rest ले लो करते रहा हूं क्लों मैं थोड़ी देर और बैठता हूं क्योंकि अब rest दे दिया थे इतनी देर में तो यह निकलेगा नहीं थोड़ा और टाइम लगेगा करते रहो आप करते रहो हां जी अभी तक तो हो गया होगा पोज करके कर सकते हो अभी भी टाइम दे रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं ज्यादा टाइम लगे तो एकाद एक्वेशन में लग जाता है अचर बार बार तंकर रहे है ट्रेन ए लेफ्ट चैन्नाई टू बैंगलोर एट एट एम विद ए स्पीड ओ 45 किलोमेटर पर आर तो चैन्नाई से बैंगलोर की तरफ जा रही है एक ट्रेन ट्रेन ए कितने बजे आठ बजे 45 कि स्पीड से है ट्रेन बी लेफ्ट चैन्नाई टू बैंगलोर ट्रेन भी चैन्नाई टू बैंगलोर की तरफ जा रही है दस बजे 60 कि स्पीड अंदर की तरफ मैं स्पीड लिख रहा हूं बाहर की तरफ टाइम थर्ड ट्रेंड C लेफ्ट बैंगलोर टूचेन नहीं तो C जो है वो 11 बजे बैंगलोर टूचेन नहीं जा रही है 80 की स्पीड को अंदर की तरफ लिखती है ठीक है इस तरफ जा रही है If all three trains meet at the same instant तिनो ट्रेंड कहीं न कहीं एक जगाए पर इकठी मिलती है तो देखो तिनो ट्रेंड इकठी मिल रही है तो आपको तिनो ट्रेंड इकठी मिलाने ज़रूरी नहीं है तिनो इकठी मिल रही है तो आप ये देख लो ये दोनो ट्रेंड कहां मिलेंगी इसका मतलब तीसरी भी वहीं थी उस वक्त आप इन दोनों ट्रेन का देख लो B और C का इसका मतलब उस वक्त A भी वहीं थी A और C का देख लो इसका मतलब B भी वहीं थी किनी भी दो ट्रेन का देख लो जिनका आपको दिल करेज जिनका आपको अच्छा लगे अगर तिनों ट्रेन एक जगाबर मिल रही है तो देखो मैं B और C का देख लो ठीक है तो B जो है वो 10 बजए चली C जो है वो 11 बजए चली तो 1 गंटे में इसने मैं देखूंगा पहले मैं 11 बजए तक का हिसाब किताब करा हूं 1 गंटे में इसने 60 km कवर कर दिया आप बोलोगे जी हाँ इसने 60 km कवर कर दिया एक गंटे में तो कहीं न कहीं है पहुंच गई होगी 60 km कवर करके उसके बाद दोनों चल रही है 11 बज़े ये चली या कोई बार इसने कुछ और मैंने information मिस कर दी का नहीं की फिर ये पूछ क्या रहा है इनकी दूरी क्यात करो पाऊंगा बी और सी की यहां पर मैं नहीं पता कर पाऊंगा एक बार सोच लेते हैं बी और सी की पता कर पाएंगे कि नहीं यह कहीं न कहीं पर मिली बी और सी की नहीं होएगी ए और बी की होएगी है न क्योंकि ए और बी कहां पर मिली यह पता करने के लिए हमें यह पता करना जरूरी नहीं है कि B और C के बीच में कितना गयप है बैंगलोर और चिन्ने के बीच में कितना गयप है ये पता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बैंगलोर पहुंची नहीं है हमें बैंगलोर से लेना देना ही नहीं है तो यहाँ पर आप A और B की ही पता कर पाऊ यह वो situation करने के लिए इन दोनों के बीच का distance पता होना चीए वो उसने दिया नहीं है वो तो उसने पूछा है तो इन दोनों train का ही हम देख सकते हैं यहाँ अपर ठीक है जिए इन दोनों का देख लेते हैं तो इन दोनों का relative speed से देख लो या फिर variation वाले concept से देख लो कैसे भी देख लो क्योंकि माल लो ये दोनों train जाकर यहां पर मिली तो दोनों ने distance तो एक जितना ही cover किया तो अगर distance constant है तो speed का ratio उससे इंवर्स टाइम का ratio या तो उससे देख लो ये relative speed से देख लो तो आठ बजे ये चली ये 10 बजे चली मैं देखना चाहरा हूँ कि 10 बजे तक ये कहां थी तो दो गंटे में 45 दूनी 90 किलोमेटर का gap डाल दिया उसने अब इस train ने ये 90 किलोमेटर का gap है ना cover किया कितनी speed से जो इनके speed के बीच में gap है यानिकी 15 60 माइनस 45 15 15 किलोमेटर पर आर की speed से 6 गंटे में नेचे वाले train ने gap कवर किया होगा जब ये train चली उसके 6 गंटे बाद इसने पकड़ा होगा उसको की रुक इदर ही ठीक है तो इसकी speed है 60 6 गंटे तक चलती रही तो 360 किलोमेटर डिस्टन्स इसने cover किया तब इसने train एको पकड़ा है कलियर है जी 360 किलोमेटर और वो वाली train तो 6 गंटे में पकड़ा है ने इसने कि 10 बजे चली 6 गंटे में यहाँ पर पहुंच गी तो जो train 11 बजे चली है उसको तो 5 गंटे मिले होंगे यहाँ तक पहुंचने में एक गंटे बाद चली है तो 10 बजे से 10 बजे के अंदर अगर आप 6 गंटे जोड़ोगे है तो कितने बज़गे 16 बज़गे तो 11 बज़गे के बाद 16 याने की शाम के 4 11 बज़गे के बाद 16 बज़गे तक 5 गंटे का गयाप है मैं यह देखना चाहरा हूं क्योंकि उस वक्त यह भी यहाँ थी कि इसको कितना टाइम लग गया तो इसको तो 5 गंटे लगए 80 की स्पीड से ट्रेवल कर रही है तो 5,48,600 किलोमेटर का डिस्टेंस यह कवर करके है यह मिलने के लिए 400 और 360, 760, 760 किलोमेटर का गयप है ठीक है जी क्लीर है ऐसा ही एक और क्वेशन पूछोंगा टेंशन मतलों इसी टाइप का यह बताओ ट्रेन ए रनिंग एट 50 किलोमेटर पर आर लिवस मुंबई फोर हाइदराबाद तो यह भी लिख लिखते हैं सही यह मुंबई है यह हाइदराबाद है ट्रेन एजो है वो 50 की स्पीड पर चल रही है लिवस मुंबई फोर हाइदराबाद एच 6 अम तो इस इन्फोरमेशन को यहाँ पर लिखना कैसे हो भी आपको समझ में आ रहा है ट्रेन बी जो है वो 75 की स्पीड से चल रही है और उसने 9 बजे चोड़ा है मुंबई फोर हाइदराबाद ट्रेन सी लिवस हाइदराबाद फोर मुंबई एच 10 अम ट्रेन सी जो है वो दस बजे चलना स्टार्ट करती है if all the trains meet at the same time सारी trains वो हो same time पर मिल रही है between मुंबई एन हधराबाद then what is the speed of train seat तो train सी की स्पीड क्या होगी if the distance between हधराबाद and मुंबई is 850 किलमेटर ठीक है easy है कोई दिक्कत नहीं है आपको पता है कहां से start करना train c की speed पता है क्या sir नहीं पता दो वहां से start ही नहीं कर सकते हैं यहीं से start कर सकते हो अभी देख लेते हैं जी देखो तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि यह मिली कहाँ पर कितने kilometer पर यह मिली है अंजी देखो A और B की है अब मैं relative speed वाले से नहीं कराऊंगा variation वाले से करा देता हूँ दोनों की practice होती रहेगी तो train A और B है इनकी speed क्या क्या है जी 50 और 75 है speed का ratio है 2 is to 3 25 तूनी 50, 25 तूनी 75 time का ratio है 3 is to 2 ठीक है और दोनों ने same distance को यहाँ पर मिली है same distance को इनोंने cover किया है उसमें time का फरक कितना है यह 100 बज़े चली थी यह 9 बज़े चली थी इसने 3 गंटे कम लिये हैं बाद वाले 3 गंटे का गयप है ratio में तो सरेक का है तो actual चीज है 3 ती यह 9 आर्ष 3 दोनी 6 आर्ष train A ने 9 गंटे लिये है उससे distance का अंदा जा जाएगा यह train B ने 6 गंटे लिये है 75 इंटो 6 उससे आ जाएगा यह आसान है 9 पांचे 45 450 किलमटर cover किया है नोंने और यहाँ पर यह मिली है उसी वक्त यहाँ पर C थी क्यों किती 9 एक वक्त मिल रही है उसी वक्त यहाँ पर C थी कितने बज़े हुआ था यह वारदात कितने बज़े हुई यह 9 बज़े के train B के बारे में बात कर रहा हूँ यह 9 बज़े के 6 गंटे बाद तो 10 बज़े के 5 गंटे बाद होई 9 बज़े के 6 गंटे बाद तो 10 बज़े के 5 गंटे बाद होई तो पांच से दिवाइड गरो 80 किलमोटर पर आरकी स्पीड है ठीक है, क्लियर है, लास्ट जो क्वेस्टिन था, उसी एक्वेस्टिन जैसा फॉर्मेट था इस एक्वेस्टिन कभी यह बताओ a train x departs from station a at 10 am for station b which is 400 kilometer away another train y departs from b at 11 am for station a train x travels at an average speed of 60 kilometer per hour and does not speed तो चलो हम लिखी लेते हैं, लिखने में ही फायदा, अगर मैं लिखूंगा नहीं तो बाद में मेरे को statement फिर से पढ़ने ही पढ़ेगी है ना, जब इतने बड़े question है तो लिखने में फायदा है train x departs from station a, तो train x सो है, यह 10 बज़े चलती है और station b, जो कि 400 km अवे है, दूसरी train y है, यह b से चलती है, यह station के नाम है a और b 11 बज़े, train x travels at an average speed of 60 km परार, शाट की speed से चल रही है, train y 50 की speed से चल रही है, ठीक है सी train x travels at an average speed of 60 km परार, and does not stop anywhere until it arrives at b, तो यह वाली train कहीं पर भी रुकती नहीं है, जब तक यह b पर ना आजाए, इसका आमलब दूसरी वाल ही रुकती हो, train y travels at an average speed of 50 km परार, but has to stop for 30 minutes at station c, which is 100 km away, from station b, and route to station a, यहां से 100 km दूर है, यहां से 100 km दूर है, जब यह a जाती है, उसके रस्ते में, and route to a का, यह मतलब है कि route पर पर पड़ता है, यहां पर 30 minutes के लिए रुकती है, ignoring the length of the train, what is the distance to the nearest km from station a, to the point where the trains cross each other, यह कही न कहीं पर cross करेंगी, वो हमने देखना है कहां पर करेंगी, तो बहुत ही simple equation, situation अगर आप समझ गये हैं, तो अभी आप कर पाएंगे, आपको कोई रोकने वाला नहीं होएगा, देखो, यह 10 बजे चली, यह 11 बजे चली, और यह वाली train कहीं न कहीं रुकेगी, तो एक बार तो पहले मैं इसका हिसाब किताब कर लूगी, यह रुक ली नहीं रुक ली, इसकी स्पीड कितनी है, 50 की, तो 50 की स्पीड से 100 km 2 गंटे में कवर करेगी, 52 नहीं 100, तो 2 गंटे तो इसको यह distance कवर करने में लग जाएंगे, और अध्य गंटे का यह rest लेगी, तो कुल मिला कर धाई गंटे बाद यह train C से चलेगी, धाई गंटे, 2.5 आर्स के बाद, यह train C से चलेगी, after 2.5 आर्स, लियर है, तो 11 बजे के अंदर, अब 2.5 आर्स जोड होगे, तो कितना आ ऐसा है, यह जो train है, यह यहाँ से चल चुकी है, क्योंकि मैं यह देखना चाहरा हूँ, कि दोनों कब चल रही होंगी, तब ही पता लगेगा न, कब मिलेंगी, तो एक बार यह देख ले, 1.30 पिम तक वो क्या गुल खिलाएगी, यह 10 बजे चली, ठीकर रहा हूँ नहाँ, तो यह 100 किलमेटर है, बचा कुछा डिस्टन्स, 300 किलमेटर है, ठीक है, तीन गंडे 30 मिनट के अंदर, 60 तीये, 3 गंडे 30 मिनट करहूं मैं, 60 तीये, 180, 180 और 30, 210, तो 210 किलमेटर का डिस्टन्स यह कवर कर देगी, बक्की का डिस्टन्स बजाएगा, सिरफ 90 का, टोटल यहां स यहां तक का 300 का था, 210 यह कवर कर चुकी होगी, 90 का डिस्टन्स बजाएगा, अब 90 किलमेटर का डिस्टन्स बचा है, दोनों में, एक बज़कर 30 मिनट हुए है, यह ट्रेन यहां से ऐसे चल रही है, यह ट्रेन यहां से ऐसे चल रही है, तो हमें देखना है, कहां पर इसको देखने का सिंपल सा त्रिक है कि या जिस ट्रेन की जितनी ज्यादा स्पीड होगी वह उतना ही ज्यादा डिस्टन्स ट्रैवल कर देगी इनकी स्पीड का रेश्यो तो पता है ना 60 और 50 तो मैं उसे रिलेटिव स्पीड वाले रिलेटिव के अलावा दूसरा हम क्या यूज़ कर रहे हैं वो वेरियेशन वाले से ही मैं बता देता हूँ देखो ये ट्रेन यहां से चल रही है ये ट्रेन यहां से चल रही है दोनों इकठी चल रही है एक तीस पर तो जिसकी जाद जितनी A से कितनी दूर मिलेंगी तो मैं यह देख रहा हूँ यह 90 किलम्टर का जो डिस्टन्स उसको मैं 66 to 5 रेशो में तोड़ दूँ तो जो 6 unit की value आएगी वो आएगी यहाँ से कितनी दूर मिलेंगी तो 66 to 5 रेशो में तोड़ रहा हूँ 90 को 90 का 6 बुटे 11 6 प्लस 5 विस 11 यहाँ से इतनी दूर पर मिलेंगी यह train ठ्यक्ऽ है और यहाँ से यहाँ तक 210 किलम्टर का डिस्टन्स ओर डुटे ट्यावल हो चुका है A से 210 का ओर डुटे ट्रेवल हो चुका है उसके इतनी दूर बात यह train आपस में मिलेंगी ठीक्च है कि म ПосBLE McGe कि थना अगेगा 140 वुटे 11 को अग्यारा चोके zast एत वलिस दस जाए ने मैंनी न्याड में पाट्टी नाइयग पॉटे तटी नाइए को जङएगा 243 गहाएट 10 29th कि तना है तो फिफटी नाइन कि फिफटी नाइन वन पाई 11 क्या बूला है सुने मने ठीक किया आ खिरा जो किक चोह आट इस्तर गेरा ठीक है what is the distance nearest to kilometer, kilometer के nearest, what is the distance to the nearest किलोमेटर फ्रॉम स्टेस्टेशन ए तो यह इसके निरस तो 259 होएगा अगर इसको राउंड ओफ करोगे तो 259 होएगा यहां पर इन्होंने 260 दे रखा तो इसका अलब नहीं 30 यह आएगा ठीक है clear है यह बताओ यह वीडियो थोड़ी लंबी जा सकती है A train leaves station X At 6 AM ये एक station X है ये एक station Y है यहां से एक train 6 भज़े निकलती है ठीक है और वहां पर कितने बज़े पोहर पोहर दुए उस डियारा बज़े पोहर तो इस train को total लगते हैं जी 5 गंठे उस थी एक दूसरी train है जो यहां से 8 भज़े निकलती है इस train को तो लगते हैं total 5 गंटे एक दूसरी train है जो वहाँ से 8 बज़े निकलती है और 12 बज़े पहुंचती है इसको लगते हैं जी 4 गंटे ये पूछ रहे हैं कि किस वक्त दोनों train मिलेंगी तो बताओ क्या किया जाए क्या करें सोचो जरा हिंट मैंने दे दी है इस train को लग रहे हैं 5 गंटे इस train को लग रहे हैं 4 गंटे नहीं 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 स्पीड बताई सेम टाइम पर नहीं चल रही क्या करें क्या क्या जाए एक train को 5 गंटे लग रहे हैं एक train को 4 गंटे लग रहे हैं तो 5 और 4 का LCM ले लो distance को आप 20 units माल लो 20 km मानने के जुरूद नहीं है distance को मैं कुछ भी तो मान सकता हूँ distance चाहे कुछ भी हो 20 km हो 25 km हो 23 km हो मैं 1 unit के अंदर कितने km मान रहा हूँ मान सकता हूँ 1 unit यहाँ पर मैंने 2 km की माननी है distance को मैंने 20 unit माल लिया तो देखो आप distance 20 unit है इसको 5 गंटे लगते हैं तो इसकी speed कितनी हो जाएगी 5 चोके 20 यह 4 की speed से जा रही है 4 unit distance travel कर रही है अब km माल लो तो भी फरक नहीं पड़ेगा लेकिन हमें इनकी exact speed नहीं पता यह तो हमें यह तो हमें मानना पड़ेगा यह मैं पता होना चाहिए 4 गंटे में पूरा 20 unit distance कवर कर ले रही है तो इसकी speed है 5 unit पर हार यह 4 की speed से जा रही है 5 की speed से जा रही है total distance 20 है अब आएगा ना मजा अब soul हो जाएगा अब अब करो एक पार soul मैं बताता हूं नहीं तो देखो यह 6 बजे निकली 8 बजे वो निकली तो 2 गंटे में इसने 8 unit distance travel कर दिया वेगा 2 गंटे में 8 बजे तक 4 दुनी 8 8 unit distance तो बाकि distance कितना पचा 20 में से 8 वे 12 12 unit distance पचा यह train यहाँ से चल रही है यह train यहाँ से अब चल पड़ी 8 बजे इसकी स्पीड है 4 तो 4 और 5 नो 9 unit की स्पीड से 12 unit distance travel करना है जी कितना टाइम लगेगा 12 बटे में 9 3 तीन तीन चोके 12 4 बटे 3 गंटे यानि कि 1 गंटा 1 hour 20 minutes 1 hour 20 minutes और यह situation कब थी यह train यहाँ पर खड़ी थी यह train यहाँ पर खड़ी थी 8 बजे की बाद थी जब दोनों चली 8 बजे के 1 गंटा 20 minute बाद यानि कि 9 बजे के 20 minute पर दोनों मिलेंगी ठीक clear है आ रही है question भी exam के अंदर अला कि मैं सारे relevant करवा रहा हूं बताओ from two places 60 km apart a and b start towards each other at the same time and meet each other after 6 hour 6 km दूर से एक दूसरे की तरफ चलना स्टार्ट करते हैं 6 गंटे में मिल लेते हैं ऐसे opposite आ रहे हैं याने की 60 divided by 6 10 km पर आर दोनों की speed a की speed को मैंने मान लिया a b की speed को मैंने मान लिया b दोनों की speed होगी 10 km पर आर अब यह क्या बोल रहे हैं had a traveled with two-third of its speed b traveled with double of its speed they would have met after 5 hours वो 5 गंटे में मिल जाते हैं अगर a की speed 2 a होती और 2 sorry a की speed 2 by 3 a होती पहले वाली speed से two-third speed पर वो travel करता है तो पहले कितनी speed थी a अब वो कितनी पर travel कर रहा है two-third of a तो उसकी speed कितनी है two-third of a पहले speed थी b अब उसकी speed है two b double पर travel कर रहा है तो बोल रहे हैं कि वो 5 गंटे में मिल जाते है अगर a की speed होती two by three a b की speed होती two b तो इन दोनों की speed का sum क्या है 60 km को 5 गंटे में कर रहे हैं यान कि 12 km पर आ रहे है दोनों की speed का sum ठीक है अगर इनकी speed है ऐसे ऐसे करें तो उनका speed का sum आता है ये और a और a प्लस b आता है ये अपको a और b की value निकाल ली है इसलिए मिल जाएगे a की value निकालनी है तो भाई b को हम वो कर देंगे cancel out क्या करूँ उपर वाले को डबल करके घटा दूँ और तो क्या ही है उपर वाले को डबल करके निचे वाले को गटा दें 2b-2bb की तो कहानी खतम 2a-2y3 है देखो तीन दू निचाय में दो गए 4 अपटे 3a is equal to 2 दहीं 20-12 8 4 दूनी 8 a is equal to 6 basic equation ऐसा equation time and work के अंदर भी हमने देखने को मिला जब वो अपनी efficiency से डबल या वन थर्ड पर काम कर रहे थे द्यान हो तो आपको यह देखो दाशिप विक्रान्त स्टार्ट्स फ्रोम ए पॉइंट पी टूर्ट्स पॉइंट क्यू एट नून यह पॉइंट पी है यह पॉइंट क्यू है जो विक्रान्त है वो उस तरफ जा रही है शिप एट नून, नून का मतलब है बारह बज़े टिक एट वन पीम शिप है मूँ जो शिप है मूँ है वो स्टार्ट करती है क्यू से पी की तरफ एक बज़े है ठीक हज़े इफ शिप विक्रान्त इज एक्सपेक्टिट तो कम्प्लीट दा वो इस इन शिप है यह विक्रान्त जो है यह एक्सपेक्टिट है कि 6 गंटे में जरने को कवर करतेगी जो है वो विक्रान्त की स्पीड से टू थर्ड स्पीड पे चल रही है बताओ लास्ट क्वेशन जैसा है मालब इससे पहले वाले क्वेशन से पहले वाले क्वेशन जैसा है देखो हमें एक्चॉल स्पीड पता है क्या नहीं पता है सर distance पता है क्या नहीं पता है सर वो तो इस question के अंदर भी नहीं पता था कहां पता था ना distance पता था ना actual speed पता थी सिरफ time पता था इसलिए हम सिरफ time बता पाए कि कितने बज़े मिलेंगी यहाँ पर भी जिर्फ टाइम बता पाएंगे कितने बज़े मिलेंगी एक्ट्वल स्पीड नहीं पता पर रेशियो तो पता है रेशियो इस मौर देन एनफ उसने बताया कि हेमू इस मूविंग अ टू थर्ड स्पीड विकरांथ की स्पीड मैने माल ली तीन उनिट तो екमोगी मैने माल ली दो यूनिट तू यूनिट पर आर यं मूव और ये त्री उनिट पर आर उस misconception कैसे मिलेगा उसने बतार कि विकरांथ जो हो 6 गंटे में पहुंचेगी तो मिलतो गया टोटल डिष्टनस से 18, total distance 18 unit 3 unit की speed वाली 6 गंटे में पहुंच रहे तो 18 अब देखो, यह 12 बजे चली थी तो एक गंटे में कितना distance कवर कर लेगी तो एक गंटे में तो 3 unit अब बच कितना गया 18 मेंसे 3 गया 15 अब एक बज़े की बात है एक बजे की बात है ये ट्रेन यहाँ पर है बचे कुछे डिस्टंस को इकठी कभर करेंगी तो 15 यूनिट डिस्टंस को कितनी स्पीट से कभर करेंगी 3 और 2 पांच दोनों के सम से 3 गंदे में कर डालेंगी एक बजे के 3 गंदे बाद बताओ च्यार बजे clear ये बताओ बाई भासकर एंड नीरद start from one end of a hundred meter track while the leap start from the other end भासकर is 50% faster than nearest and the leap is 150 तो एक बार इनका ratio लेक लेक लेते हैं भासकर, nearest और दलीब भासकर is 50% faster than nearest अगर nearest की speed 2 unit है तो भासकर की 3 है the leap is 150% faster than nearest the leap जो है वो 150% faster है अच्छा 150% faster का मतलब 150% नहीं है 50% faster का क्या मतलब है 50% ज्यादा है speed 150% faster का मतलब है 150% ज्यादा है speed इससे भाई है nearest से nearest की speed अगर 2 है तो वो 150 परसेंट जादा है यहीं कि 2 का 150 परसेंट 3 होता है तो उसकी स्पीड 5 है तिनों की स्पीड मिल गई अंजी सर अगर यहां पर आई और यहां पर O लगा दे तो यह बिनोध बन जाएगा देख लो तो 1000 मिटर का डिस्टंस है इधर भासकर है इधर नीरज है दिलीप कहा है भाई दिलीप स्टार्ट प्रम अधर एंड दिलीप यहां से स्टार्ट कर रहा है ठीक है जी तो भासकर की स्पीड है तीन यूनिट नीरज की स्पीड है दो तो इसकी स्पीड है पांच यह स्पीड है एक्षेक्स स्पीड में वैसे भी नहीं पता, रेशो पता है इन सब का, इस भासकर मीर्ट दिलिप इन 21 सेगंड भासकर जो है दिलिप को एकईस सेगंड में मिल रहा है, यह दिलिप है, यह किस स्पीड से डिस्टंस को कवर करनें, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, मालो यह थ सेकिंड तो स्पीड मुझे पता है मुझे टाइम पता है पता है कितना 21 सेकिंड कितनी स्पीड से 8 एकस की स्पीड से तो डिस्टन सा गया जी है आप बोलोगे सर n दे रख तो और क्यों नीकाल रहा city उसको पता लग जाएगा पूरा distance कितना है अगर 5x की speed से cover करें तो 21 second लगते हैं क्योंकि question यह है ना कि भाया यह दो नो चले तो 21 second में मिलते हैं यह नीर जोर यह दिलीप कम मिलेंगे नीर जोर दिलीप तो भाया यह 2 unit यह 5 unit 7x की speed से चले तो कितना time लगेगा यही तो हो गया equation अगर 8x की speed से चल रहे हैं तो 21 second 7x की speed से चलेंगे तो कितने second यही है तो 8x की speed से 21 second लग रहे हैं तो 8x into 21 यह distance है इसी distance को 2x plus 5x 7x की speed से चलेंगे तो इतना time लग जाएगा तो इसमें आपको इनके speed detail में निकालेंगे ज़रूत ही नहीं है तो 20 second लगेंगे इसलिए करवा है equation की थोड़ इसी understanding और आपकी बढ़ेगी क्या चीज़े matter करते है क्या नहीं clear है exactly भी निकाल सकते है exact speed निकाल के बढ़ ज़रूत नहीं है एक और मज़ेदार question यह बताओ x y and z walk at 6 12 and 18 km per hour respectively they start from 8 watts b देखो यह a है यह b है x y और z यहाँ से चलना start करते है a से b की तरफ ठीक यह क्या speed है इनकी 6 12 और 18 2 बज़े 5 बज़े और 7 बज़े ठीक हुआ क्या देखो यह 2 बज़े चला x तो पहले चला जाएगा फिर इसके 3 गंड़े बाद y चलेगा y इसके पीछे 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 जाएगा कहीं पर पकड़ेगा इसके उद्दी की रुक भाई कहां जा रहा है फिर उसके 2 गंड़े ब y x को मिलता है y sends x back देखो x आगे आगे जा रहा है सबसे पहले पीछे पीछे उसके y गया y ने x को पकड़ा कि रुक y sends x back y ने x को पीछे भेज़ दिया विदे message to z को message दे जाके तो when will z get the message z को कितने बज़े वो message मिले बात समझ में आ गई अब करो नहीं किया है तो अब करो अब मैं बता रहा हूं देखो बहुत ही प्यार से जो भी हुआ उसी को follow करेंगे ये 2 बज़े चला था x तो y कितने गंडे बात चला आप बोलोगे सर ये तो 3 गंडे बात चला वो 2 बज़े वो 2 बज़े तो 3 गंडे में ये कितनी दूर चला गया होगा 6 की speed से 6 ती ये 18 कित स्पीड का जो difference हो चाहिए डिफरेंस बारा माइनस चाहिए 6 की speed से इसको 3 गंडे लग जाएंगे सर आठ बज़े पकड़ेगा इसको कहीं नगए x को y जो है कि 8 बज़े पकड़ेगा इसको यहां भाई क्यों बोल रहा हूँ 8 बज़े 5 बज़े के 3 गंडे बात 5 और 3 आठ बज़े पकड़ेगा कि भाई उसे जैड को एक message देना प्लीज ये बताया तो ठीक है अब 8 बज़े यहां से वापिसला स्टार्ट कर देगा कौन x लेकिन ये 8 बज़े कहा हूँगा वो मैं देखना चाह ठीक है अब देखो ये 7 बज़े निकलता है बंदा वहाँ पर वो 8 बज़े वापिस होएगा तो पहले मैं ये देख लूँ 8 बज़े ये कहां पर होएगा एक गंटे में 18 कि स्पीड से चल रहा है एक गंटे में 18 किलम्टर का डिश्टन कवर कर देगा 8 बज़े यहां पर हो तो अभी देख देता हूँ 18 किलम्टर का डिश्टन्स दोनों मिलकर कितनी देर में कवर करेंगे एक की स्पीड है 12 तोरी एकस है एक की स्पीड है 6,1 की 18,24 तो इतने गंटे लगेंगे भाई 6,3,8,6,24,3,4 गंटे याने की 45 मिनट 8 बज़े के 45 मिनट बाद ये मिलेंगे कह नहीं नहीं आट पैतालीस पर मैसेज मिलेगा कितने बज़े मिलेगा आट पैतालीस पर अलमी तीस A and B start traveling in the same direction at 8 km per hour and 13 km per hour respectively same direction में जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है चार गंटे में ये कहां पर होगा बंदा ये चार गंटे में आट की स्पीड वाला 32 km पर होगा A and B हैं A जो है ये 32 km दूर जाकर खड़ा होगा और B कितनी दूर गया होगा चार गंटे में 13 चोके 52 52 52 52-32 यानि कि 20 km आगे चला गया होगा टोटल 52 km ठीक नहां पर कड़े हैं तो A ने फिर डबल कर लिए तो A ने अपनी स्पीड कितनी कर लिए पहले उसकी स्पीड आठ थी A ने अपनी स्पीड को कर लिया जी 16 और B ने अपनी स्पीड को कितना कर लिया एक कम 13 में से एक गई 12 ठीक है ये इनकी स्पीड है 16 km पर 12 km यहां से ऐसे कर लो How long did the entire journey last चलो दोनों 3 किसे कर लिए इनकी स्पीड का क्या रिष वोगोगई गा And reached the destination together और जो destination है उसके ओपर वो एकट़े पुहंचे है यहाँ पर वो एकट़े पुहंचे है यहनि कि A यहाँ था B यहाँ था 4 गंटे के बाद इन्होंने अपनी speed में कुछ से बदलाव किया यहां के बाद दोनों इकठे पहुचे हैं यहां पर दोनों को same time लगा यह जहां पर भी थे वहां से वहां पर पहुचे हैं में same time लगा time same है तो जिसकी ज्यादा speed होगी उसने ज्यादा distance cover किया होगा जो भी speed का ratio होगा वही distance का ratio होगा speed का ratio 4 is to 3 तो distance का ratio भी 4 is to 3 distance के बिच में gap है एक unit का actual में gap था 20 km का A ने 20 km ज्यादा travel किया तो यह लोग जी 20 से गुना कर दो 2080, 20 ती 60 A ने actual में 80 km ट्रेवल किया B ने actual में 60 km ट्रेवल किया B ने इसके बाद actual में 60 km ट्रेवल किया है ठीक है तो total जरनी कितने गंटे चली तो गंटे में देखेंगे अहां दोनों इकठे पहुंचे फिर तो गंटे में देख लेंगे तो B को यहाँ से यहाँ तक कितना time लगा आप कैसे भी देख सकते है आपको total distance मिल गया अचा इन्होंने speed change की थी तो ठीक है तो यहाँ से यहाँ तक B ने same speed रखी तो B को कितने गंटे लगे यहाँ तक इसको लगे 4 गंटे और यहाँ से यहाँ तक B कितनी speed पर चला 12 की speed पर चला किलोमेटर में पूछे तो किलोमेटर भी बता सकते हो ठीक है ची clear है यह बताओ यह second last question इस वीडियो का एक बार बैठ लूँ थोड़ी देर लाइव ही करो इसको वीडियो को पॉज किये भी ना टो ब्रूद इस वाँ लड़ां लड टोडिए सबूद बार रच को पॉज कि का एक लूचा है टो ब्रोद ब्रोद बार्द इस वाँ टोड़ु जप नाड़ तो दिए लूच पर अटिर डियो welder इंक्रेइसटिब इस स्पीड फई वन क्लेमेटरअ पर और 110 क्लीमेटर दूर है दो भाई है यह माल यह ऊपनों के स्पीड 5 क्लीमेटरअ प्रार ठीक हैator every hour हर एक गंटे के बाद यंगर ब्रदर चोटा भाई वो तक जाता है तो टुम कर लेता है speed को और बड़ा भाई बहिए है अई होता है कि फिस घॉते जब ऐसे करते तो वह compromise बड़े भरते हैं तो बड़ा भाई एक किलोमेटर पर हार बढ़ा लेता है प्यार में वह एक किलोमेटर बढ़ा लेता है कोई नहीं भाई तु थक गया था मैं तेज कर लेता हूं ठीक इन हाव मेनी आर्स फ्रॉम दा स्टार्टिंग दे विल मीट इस अधर बहुत ही सिंप कितनी थी पांच किलोमेटर पर हार मैटर क्या करता है मैटर यह करता है कि दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं मैटर यह करता है कि दोनों की स्पीड का सम क्या है दोनों मिलकर कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं दोनों की स्पीड का सम मैटर करेगा ने इस डिस्टें सम मेटर करता है अगले गंटे भी 10 अगले गंटे एल्डर ने कर ली सा आते छोटे ने कर ली तीन फिर से सेम रहा तो यह कब तक सेम रहेगा यह सेम रहेगा जब बड़े की 10 हो जाएगी छोटे की 0 हो जाएगी उसके बाद यह मत बोलना कि बड़े की 11 होगी छोटे की माइनस एक, बंदा ठक जाता है, तो रुक जाता है, यह नहीं कि उल्टा ही चलने लग जाएगा, मैं ठक गया हूँ, फिर अगली बार दुग नी स्पीड से उल्टा चलने लग जाएगा, मैं ठक गया हूँ, ऐसा तो नहीं होता, तो वह वहाँ पर बैठ गया माल लो, ठक स्पीड का सम है, वह 10 ही चलता रहेगा, तो 6 गंटे तक तो 60 किलम्टर कवर कर देंगे, दोनों मिलके, दोनों ने मिलकर 110 किलम्टर कवर करना है, यह हम देखना चारे है, ठीक, तो भाई 6 गंटे में, तो 60 किलम्टर कवर कर देंगे, 110 में से 60 गया, बाकी कितना बच गया, ब पचास किलमेटर तो 50 किलमेटर को कब कबर करेंगे ये देखना है अब छोटा भाई तो बैट गया तो बड़ा भाई कबर करेंगा बड़े भाई की स्पीड के अगले गंटे 11 अगले गंटे 12 तो ही टेंट रेल से देखें कब पूरा होएगा सालीश पूरे होगए और ये कुछ एक्स्ट्रा है तो एक्स्ट्रा कितने हैं च्यर्ष और तिन साट और दनो और एकदस पूरे पचास पूरे होगए यजिए और आर्ष के अंदर तो 6 आर्ष में पहले इनों ने 60 किलमेटर कवर किये और अगले 4 आर्ष के अंदर इनों ने 50 किलमेटर कवर किये तो 6 और 10 गंटे में मिल लेंगे दोनो ठीक, clear आगे बढ़े लास्ट क्वेस्चन है ये एक बार समझो इसमें कुछ भी नहीं है स्क्वेस्चन में बहुत बड़ा है थोड़ा सा अजीब लगेगा मिसलेनेस क्वेस्चन करवा रहा हूँ अगर आप समझ गए तो कुछ भी नहीं है तो एक बार ट्राइ कर लो पहले 2-3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट दे लो calculation wise कुछ भी नहीं है यह मत सोचना Calculative है Just pure conceptual है 2 trains P and Q Start from station A and B Travel towards each other तो 2 train है Station A और B से चल रही है P और Q एक दूसरे की तरफ चल रही है At the speed of 50 यह 50 की speed पर चल रही है यह 60 की speed पर चल रही है एक दूसरे की तरफ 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 The distance between A and B is 1100 इनके बीच में जो distance हो Station A और B के बीच में वो 1100 किलोमेटर है A house fly was sitting on the engine of a train P एक मक्थी train P के engine पर बैट्टी थी As the train started It started flying towards train Q जैसे ही train start हुई तो यह Q की तरफ Train Q की तरफ उड़ने लगी And touched the engine and started flying back towards train P जैसे ही train P start हुई है यह दोनों इकठी start हुई है जैसे ही train P start हुई मक्थी उसके engine से उठके भागी Train Q के engine को touch किया Touch करके फिर वापिस भागी Train P के engine को touch किया फिर वापिस भागी Q के engine को touch किया फिर P के engine को touch किया तो यह approach आप यह देख सकते हो मक्थी के उपर focus कर सकते हो यह उसने कब कितना distance travel किया उसके अंदर pattern निकालो जो कि कुछ निकलेगा नहीं लेकिन क्या बताया है अगे It kept on doing so till it is crushed between the trains यह तब तक ऐसा करती रही तब तक plane टकरा नहीं गई और बीच में मक्ही मर नहीं गई तो आप सिरफ इस चीज के उपर focus करो मक्ही की speed दे रखिये हंजी सर दे रखिये 70 km per hour की speed से उड़ रही है underestimate मत करो superior मक्ही है सूपर मक्ही है 70 km per hour अब focus करो आपको क्या देखना है कि क्या पूचा उसने distance यह पूचा है न पूचा कहा है find the distance traveled यह पूचा find the distance traveled by the मक्ही हाउस फिलाई ने कितना distance ट्रेवल किया तो distance के लिए हमें चीए speed into time speed हमारे पास है तो हमें सिरफ focus करना कि time कितने time तक वो उड़ी तो कितने time तक उड़ी जब दोनों train नों ने कठे चलना स्टार्ट के अधा तब वो उड़ना स्टार्ट हुई थी और जब दोनों train मिली तब वो मर गई तब तक वो उड़ी तो देख लो दोनों train चलना स्टार्ट करेंगी उसके कितनी देर बाद मिलेंगी पतम तो दोनों train कितना distance cover करेंगी दोनों train ग्यारा सो किलमेटर का distance travel करेंगी ग्यारा सो किलमेटर का distance travel करके दोनों मिल जाएंगी और कितनी speed से 60 पलस 50 110 की speed से तो दोनो ट्रेन 10 गंडे तक चलेंगी तो जब तक दोनो ट्रेन ने चली तब तक मक्ही वीच में लगी रही इतनी देर ही मक्ही उडी थी 70 की स्पीड से उड रही थी तो 700 किलामोटर उडी और फिर मर गई यह है मक्ही देख लो clear है so that's all इस concept lecture के अंदर इससे बाद हम concept lecture 7 करेंगे अगला यही relative speed का concept करेंगे हमने relative speed किया है वसको उसके अंदर जो problems on trains है न हो करने वाले अगली वीडियो में मिलता अलोड येर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर अभी हम concept lecture 7 पर पहुँच गए है time and distance के इस concept lecture के अंदर हम क्या करने वाले है relative speed के वेवाले question जिनके अंदर हम trains की length platform की length उन से deal करते है तो ये वाले वो questions है जिनको problems on trains के नाम से अलग से आपको करवाया जा सकता है लेकिन actual में ये relative speed का ही एक portion है तो मैं अलग से नहीं करवा रहा हूँ जैसा कि मैंने पहले बताया था मैं इसी के अंदर करवा रहा हूँ तो ये doubt मतले के राना कि problems on trains तो नहीं करवाया बस वो relative speed के अंदर करवा रहा हूँ clear रहा है बहुती मज़ेदार और बहुती easy concept है बिल्कुल भी डरने वाली बात नहीं है इस lecture के बाद आपको 1% भी problem नहीं होईगी इस टाइप के questions के अंदर तो start करदें फिर चलिए जी trains में और car में क्या खास है relative speed सर concept तो relative speed का यह फिर यह अलग से train वाले आप क्यों करा रहा हूँ because क्या होता है कार तो होती है चोटी सी वो train होती है बहुत लंबी तो जब भी एक object दूसरे को cross करेगा तो इस तरह के अगर question किसी ने बनाने है तो train के उपर बनाने ज्यादा practical लगते हैं कार उतनी बड़ी नहीं होती है ठीक है तो इनकी length के कारण तो mail क्या होएगा जो problems on train वाले questions होएगे उनमें एक चीज़ दूसरे को cross कर रही होगी ठीक है कि एक train दूसरी train को cross कर देती है कितने time में कभी वो opposite direction में होएगी कभी वो same direction में होएगी ठीक है तो जब भी दो train या कोई भी दो चीज़ जब भी opposite direction में होएगी तो मैंने आपको बता रख रहे है जब भी चीज़ ऑपउजिट direction में चलेंगी तो उनकी speed क्या होगी उनकी speed का sum लेंगे opposite यानि के एक दूसरे की तरफ आ रही है या एक दूसरे से दूर जा रही है जब भी चीज़े same direction में travel कर रही होती है तो क्या होता है तो हम उनकी speeds का difference लेते हैं तो ये concept कभी भी नहीं बदलेगा जो मैं आपको पहले सिखा चुका हूँ ये concept कभी भी नहीं बदलेगा ये same ही है तो problem on train से उनके इंदर एक नया concept आता है नया concept क्या आता है distance traveled while crossing इसका मतलब क्या है ये मैं भी आपको समझा देता हूँ मैं आपको directly रटवा भी सकता हूँ लेकिन मैं पहले आपको एक बार physically दिखा दूँ practically दिखा दूँ क्या होता है जब भी दो objects एक दूसरे को cross करते हैं मालो दूसरे को cross करने के लिए जो उनको distance travel करना पड़ता है that is equal to sum of lengths of both objects यह माँ आपको देमो दिखाऊंगा practically आपके सामने जब भी दो objects एक दूसरे को cross कर रहे हैं यानि कि दो train ने एक दूसरे को अगर यहां पर मैं दिखाऊंँ दो train ने एक दूसरे को अगर ऐसे cross करेंगी यहां पर मेरा यह pen जो है यह इस color का गया आपको दिखने रहा होगा है यह लो यह देखो जब भी दो objects एक दूसरे को ऐसे cross करेंगे ऐसे अभी यह opposite direction में है तो ही यह same direction में हो तो जब भी एक दूसरे को cross करेंगे तो क्या होगा उस crossing के दोरान जो total distance travel हुआ है वो total distance उस crossing के दोरान एक दूसरे को cross करने में इस sum of lengths of both objects सर कैसे अभी देखते हैं अपने पास एक यह बस है लाल और यह ब्लू बस है इन दोनों को cross करके दिखांगा ठीक है और यह दुनिया के किने भी दो object पर लाग होता है तो इन दोनों बस ओपर भी लाग होगा तो यहां पर समझने की कोशिस करिएगा देखो करने के लिए distance उतना है cover करना पुड़ेगा कैसे अभी ब्लू बस ने जस्ट इसको cross करना start किया है बिल्कुल ऐसे एक line में मैं ले रहते है ब्लू बस ने इसको just cross करना start किया है ब्लू बस के उपर मैं पॉइंट बना दू माल लो ऐसे गोल गोल अप ऐसे point भी नहीं आप ऐस इसे माल लो ऐसे blue bus के इस सिरे को देखो बस कि बिल्कुल सामने जो है इस edge को देखना आपने blue bus के बिल्कुल starting में यह जो edge है इसको देखना है इस edge ने blue bus के उपर यह जो point है इस point ने कितना distance travel किया हम एक point लेना पड़ेगा तो अभी blue bus just red bus के को cross करने के लिए start करने वाली है अभी blue bus start करेगी देखना ए अब ब्लू bus जब start हुई तो red bus यहां से enter हुई यहां से cross करना start किया start किया start किया start किया अभी blue bus exactly कहां पर आ गई अभी blue bus ने exactly red bus के end पर आ गई तो blue bus के starting का point है मेरी बात को ध्यान से सुनेगा blue bus ने यहां से लेकर यहां तक काईये distance travel किया total भी तक यह यहां से लगी थी यहां तक आई है इसने कितना distance travel कर लिया यह red bus के starting से लगी थी और red bus के end तक पहुंच गया इसका move red bus के starting से लेकर red bus के end तक इसका move पहुंच गया तो इसने red bus की length जितनी red bus की जितनी length है उतनी दूरी cover कर ली फिलाल तक ठीक है, क्या अब cross कर ली अभी भी cross नहीं कि इसके side में पड़ी है तो अभी इसको क्या करना है यह यहाँ पर है, इसने red bus के end तक तो यह आ गई, लेकिन इसने खुद की body को भी तो निकालना है ना अभी तो crossing मानेंगे नहीं, यहाँ के बंदे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ के बंदे यहाँ पर देख सकते हैं तो अभी यह क्या करेगी खुद की जितनी length है उतनी length और आ गयाएगी इसे खुद की जितनी length है, उतनी length और आ गयाएगी, yellow इसने खुद की Length को भी निकाल लिया पहले इसका मुह यहां पर था अब इसका ओम्ह Pocket है यहां पर इसने उतनी लम्भाई कवर कर लिय कितनी blue बस की Length है यहां पर यह जो लंबाई इसने कवर की थी यह वो है जितनी red bus की length है तो total जब दो object एक दूसरे को cross कर रहे हैं तो उन्हें total कितना distance travel करना पड़ता है जितनी उन दोनों की length है यह मैंने practically आपको बता दिया ठीक है जी clear है उमीद है आप यह समझ गए होगे तो चाहे चीजे opposite direction में हो या same direction में अभी यह लाल बस तो खड़ी है अब लाल बस का मूँ उधर है या मूँ इधर है उससे कोई फरक पड़ता है लाल बस का मूँ में इधर कर दू है इसे गुमा कर यह लो इधर light हो जाए उधर वो हो जाए तो भी blue बसको उतना है distance travel करना पड़ेगा इसको cross करते हुए तो जब objects एक दूसरे को cross कर रहे हूँ तो direction matter नहीं करती हम देख रहे हैं कि total distance कितना travel करना पड़ा तो distance के लिए direction matter नहीं करती direction matter करती है speed के लिए जब आप speed निकालना चाहोगे कि इस crossing की speed क्या है तो relative speed यूज़ होएगी अगर आप यह देखोगे इस crossing में distance कितना travel करना पड़ा direction same हो या opposite हो sum of length of both the objects crossing में यह होगा clear है तो हमारे जो question आएंगे वो किस तरह कि आएंगे कि एक train है अब आपने मुझे बताना है कि भया total distance कितना travel हुआ situation में एक train है एक pole को cover कर रही है एक pole को cross करेगी तो एक train एक pole को cross करते हुए कितना distance travel करेगी मैंने क्या बोला है कोई भी दो objects जब एक दूसरे को cross करेंगे तो वो कितना distance travel करेंगे दोनों की length का sum तो यहाँ पर total कितना distance travel होएगा length of train train की length plus इस pole की length लेकिन pole की length जो हो negligible माननी जाती है कितना साथ चोड़ा होता है pole थोड़ा साथ होता ही है तो train कितनी बड़ी होती है बहुत बड़ी होती है तो pole हुआ paid हुआ आदमी हुआ ऐसी चीज़े हैं इनकी length को consider नहीं किया जाता clear आदमी ज्यादा है ज्यादा मोटा हो गया जो भी कितना मोटा हो जाएगा उसकी length जो है train की length के सामने negligibly रहेगी तो क्या है जब भी ऐसा case हो कि train किसी pole को cover करे आदमी को cover करे paid को cover करे तो सिर्फ train की length ले जाती है clear अगर train किसी platform को cover करेगी तो platform तो काफी बड़े बड़े होते हैं तो इस क्रोशिंग के दो रहान जब train platform को close करेगी तो इस crossing के दो रहन कितना distance travel होगा train की length plus platform की length clearage जब एक train दूसरी train को cross करेगी चाहे opposite direction में करे और same direction में करे तो इस दो रहन कितना distance travel होगा क्रोशिंग में महली train Planth plus दूसरी train clear explorate समझ गए ठीक अब कुछ क्वेशन करेंगे हूं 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 पता हो जी यहां पर आप अभी तो क्वेशन की रकम नहीं है आप कैसे बताओगे पूछूंगा मैं भी टेंशन मतलू हूं अभी आपके सामने मैं चार पांच क्वेशन दूँगा उनके अंदर में क्या क्या बताओंगा पहले यह कह बता दूँ यहां पर एक train है train की लयन्थ बताओँगा मीतर में ठीक है यह स्ट्रेंड की स्पीड़ो मीटर प्र-ार में तो कि यह t devastating की ओबजेक्ट को क्रोस करेगी है जो भी है तो उसकी direction बताऊंगा और object की speed बताऊंगा अगर object चल रहा होगा तो speed होगी उसकी direction होगी किस direction होगी आपको बताना है time कि इस crossing के अंदर time कितना लगे तो मेरे भाई क्या होगा यही formula use होगा distance is equal to speed into time कोई भी object जब एक दूसरे को cross करेंगे तो distance होगा sum of length speed depend करेगी वो किस direction में एक दूसरे को cross कर रहे हैं same direction में होगे दोनौ move कर रहे हैं तो मॉंँ कर रहे हैं same direction में हुए crossing के दौराण relative speed क्या होगी difference ऑप जिब आरेकिशन में होगी तो sum कभी कभी होगा एक object और object नहीं कर रहा तो जो move नहीं कर रहा जो object उसकी speed 0 है वो खड़ा है वहाँ पर तो सिरफ speed किसकी use होईगी जो move कर रहा है उसकी वो दूसरा तो हिल नहीं रहा है ठीक है और मैंने time आपसे पूछा है तो आप क्या देख लोगे कि पूरी crossing का distance कितना है यानि कि sum of length of objects बटे में crossing के अंदर speed कितनी use हुई आपको time मिल जाएगा है दोगे वीडियो को post करके एक बार यह बताओ चलो जी देखते हैं मैं आपको बताता हूं देखो हमें बताना है time कि time कितना लगेगा यहाँ पर यहाँ पर तो time के लिए मुझे कैच है distance upon speed तो यहाँ का time बताएंगे तो जब एक train एक pole को cross करेगी तो total distance कितना travel करेगी सर शिर Crossing के अंदर ठीक है pole move होते हैं हमारे गाऊं में तो नहीं होते है आपके गाऊं का मुझे पता नहीं ठीक है तो pole move नहीं होते किसी भी direction में में महीं होते है speed भी 0 है ठीक है 18, 34, 3 से ये गया, 5 से गया 20 पर, तो 20 सेकिंड लगेंगे, तो मैंने किया क्या है, एक बार फिर से बता दूँ, कि इस क्रोसिंग के दोरान, जब ये train इस object को क्रोस करेगी, तो total distance कितना travel करना पड़ेगा, बटे में speed कितनी speed से करना पड़ेगा, अगला question, जब एक train एक मेंन को क्रोस करेगी, तो भाया distance travel करना पड़ेगा, जो भी train की length है, क्योंकि मेंन इतने मोटे नहीं होते हैं, कि उनकी length को consider करेगा, ठीक, और direction मेंन मूव कर रहा है, खड़ा नहीं है मेंन, तो same direction में जा रहा है, तो जब same direction में जाएंगे, तो relative speed क्या होएगी, इनका difference, तो 90 और 36 का difference याने की 54, 90 माइनिस 36, 54, क्योंकि same direction में जा रहे हैं, तो ये crossing 54 km per hour की speed से होएगी, meter per second में बदल लो, क्योंकि उपर distance meter में है, अभी answer second में आ जाए, 18, तो आ रहा है, तो ये चोवन, 5 तो ये 15, 15, तो ये 45, 30 second, यहाँ पर कितना time लगेगा जी, 30 second, clear, are we getting this, समझ में आ रहा है हमें, बहुती आसानी से बता रहा हम, बहुती प्यार equation, बहुती आसान question, आपका थोड़ा सा base build कर दे, फिर actual statement वाल equation करेंगे, जब एक train, एक बंदे को cross करेगी, तो distance total travel होएगा, उस crossing के दोरान, crossing के दोरान, time में पूछ रहा हूँ, तो 250 meter plus man की, लंबाई तो man की लंबाई 0 है, तो train की length, divided by, opposite direction में बंदा travel कर रहा है, 36 की speed से, तो अब की बार sum होएगा, 144 plus 36, यानि की 180, 180 की speed से crossing होएगी, 5 पूटे 18 से मिल्टी प्लाई करो, speed को meter per second में कनोट करो, 18 से 18 गया, 20 से जाएगा 5 पर, 5 सेकंड लगेंगे मेरे बाई, clear, ठीक है, देखो, एक train जो है, एक platform को cross कर रही है, तो train अगर platform को cross करेगी, तो total distance travel होगा, train की length plus platform की length, हमेशा, दोनों object की length का सम, 1500 plus 200, यानि की, 3500 meter distance cover होएगा, इस crossing के दोरान, platform वहीं पर खड़े रहते हैं, move नहीं होते, तो direction कुछ होएगी नहीं, तो यह जो भी लिखिया है, यह platform की direction नहीं लिखी, इसकी length लिखिया है, ठीक है, 200 meter, तो train की, हाँ, यह इसकी length तो मैंने लिख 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 लिख, ठीक है, तो platform move नहीं होते, distance तो हम लिख चुके हैं, platform move नहीं होते, तो speed जो use होएगी, इसको meter per second में बदल दू, 18, 17, 35, 10, clear है मेरे भाई, next, train एक breeze को cross कर रही है, तो total distance cover होएगा, train की length प्लस breeze की length, वो breeze की length है, 150 plus 225, 400 meter total distance cover होएगा, तो इतना distance cover होएगा, कितनी speed पर, क्योंकि breeze भी move नहीं करते हैं, तो train की speed के साथ, 90 की speed है, तो meter per second में convert कर ले, 18, 95, 5 और 25 होते हैं, 25, 24, 24, 16, 16, clear है, यह बात समझ में आगी, यह base है, आपके problem on trains का, इस equation के अंदर सब कुछ आ गया, इसी understanding के कारण, अब हम आगे के सारे question कर पाएंगे, इसी के अपर बेस्ट होएंगे, के लो, आपके भाई को अचितर के सब पता है, आपकी कैसे practice कराना है, question स्टार्ट करने से पहले ही, आरा concept, आप बेस आपके दिमाग में कैसे fit करना है, तो अभी आपने सिरफ तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, वो क्या करेगा, वो distance, speed और time में से कोई भी दो चीज़ बताएगा, और तीसरी पूछेगा, ठीक है, इसके लावा वो कुछ करी नहीं सकता, वो मजबूर है, क्योंकि हमारे पास 4 variable नहीं है, हमारे पास 3 variable है, 4 variable तक नहीं है, हमारे पास सिरफ 3 variable है, distance, speed, or time, कोई भी दो बता कर तीसरा पूछेगा, कोई भी दो object एक दूसरे को cross करें, तो distance कितना travel करते हैं, दोन object की length का sum, speed क्या होती है, direction पे depend करेगी, time वो बता देगा या पूछ लेगा, clear है, इसी formula को दिमाग में बठा लो, अब देखो, इस question को करते हैं, एक step के अंदर यह सारे question हो जाएंगा, a train 800 meter long is running at a speed of 78 km per hour, if it crosses a tunnel in one minute, the length of the tunnel, इसने हमसे क्या पूछा, इसने हमसे पूछा, length of the tunnel, या निए उसने हमसे पूछा है, distance, distance क्या होता है, speed into time, इस crossing के दोरान, total distance कितना travel करेगी, train, दो object एक दूसरे को cross कर रहे हैं, train की length plus tunnel की length, train की length 800 meter है, और tunnel की length को मैंने माल लिया है, जिट्टी, तो यह total distance है, और distance क्या होता है, speed into time, तो इस crossing के दोरान, speed किस की use होएगी, train की use होएगी, tunnel तो मोग करती नहीं, ठीक है, meter per second में बदल दूँ, जी हैं, अब यहाँ पर काफी जरूत पड़ेगी, पांस अठारा और अठारा उठारा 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 उठांस की, ठीक है, ठीक है, ती अठारा, तीन से जाएगा, जब इस पे, ठीक है, तो यह हो गया जी, 1300, 800 में क्या जोड़ू की, 1300 आए, 500, यानि की टी की value है, 500, 800 और 500, 1300, answer is 500, clear, कोई भी प्रेशा नहीं, इसमें, एक बार शोच लो, कोई भी प्रेशा नहीं हो, तो बहुत ही basic question है, इस concept का, कोई प्रेशा नहीं होनी नहीं चाहिए, वैसे, प्रेशा नहीं होएगी भी तो, दिरे-दिरे, cover हो जाएगी, बहुत एरे question, प्रेस करेंगे, बताओ, the length of a train and platform, मन ही मन में हमें देखना है, कि इन में से क्या given है, क्या पूच है, the length of a train and platform are equal, train or platform की length equal है, ठीक है, if with a speed of 90 km per hour, the train crosses the platform, तो train platform को cross करेगी, train की speed matter करती है, platform move नहीं होते, speed given, crossing की speed given, train की speed होएगी, in one minute time given, distance पूच हैगा, इस खतम बात, समझ गया है ना, then the length of the train, train की length और platform की length equal है, तो मैंने train की length x मान ली, platform की length x मान ली, तो crossing के अंदर distance कितना travel होएगा, दोनों की length का सम्तु, x plus x to x, तो ये distance travel होएगा भाई सब crossing में, crossing में speed क्या होएगी, 90 km per hour, मैंने मीटर में माननी है, मीटर में माना करो train की, km में नहीं होते हैं यहाँ पर, तो speed 90 km per hour है, तो 5 बटे 18 कर दिया, कितना time लगा, इस crossing में 1 minute याने की 60 second, खतम बात x की वेल्यों निकालो, बताओ, 18, 95, 2, 30 पर जाएगा, 25, 35, यही ट्रेन की लेंत है, यही प्लेटफॉर्म की लेंत है, जिसकी भी वो पूछेगा, आप यही बताओगे, क्योंकि दोनों की परापर है, clear है, तो यह चीज़ mentally कर पाओगे, कि इन तीनों में से कौन से 2 given है, complex questions को भी ऐसे ही करवाऊंगा, तो यहाँ पर उसने एक स्टेटमेंट दिया, तो पहले जिनको मैंने ब्रेकेट में बंद किया है, उनको देखा, उसने क्या क्या बताया है, एक train, दूसरी train को cross कर रही है, ठीक है जी, और हमारे पास क्या है, हमारे पास है distance is equal to speed into time, तो इन में से क्या क्या given है, एक train, दूसरी train को cross कर रही है, दूसरी train की जो length वह उससे half है, ठीक है, distance के बारे में कुछ बताया है नहीं, ठीक है, और दूनो train की speed बता दी, और direction भी बता दी, तो speed हमें मिल गई, crossing की, ठीक है, crossing का time बता दिया, तो crossing conditions मिला पड़ा है कि नहीं, speed और time बता दी, और क्याची है आपको जिन्द की में, तो जिस train की हम बात कर रहे हैं, दूसरी train इससे half है, तो जिस train की हम बात कर रहे हैं, उसकी length मैंने माली to x, और दूसरी train की length हो जाएगी x, जो इससे half है, हमारी train ये वाली है, ये निये कि end में x की value निकाल कर, उसी को use कर दो, हमारी train ये वाली है, दूसरी train की लंबाई है x, ये total distance travel होएगा crossing में, जब वो दूनों train एक दूसरे को cross करेंगा, speed कौन सी use होईगी, direction क्या है, sir opposite है, तो sum कर दो speed का, 90, 48 plus 42, 90, sir meter per second में बदल दे हैं, जी हाँ, बार बार पूचाओ मत कुदी बदल दो, ठीक है, time कितना लगा इस direction, इस काम के अंदर, 12 second, तो इस की value आ जाएगी, तो समझ रहे हो, मैं exam में सिर्फ ये लिख के, बलब ऐसे कर लेता, ये, ऐसे है, तो मैं अभी फिलाल आपका tempo बना रहा हूँ, 18, 95, पढ़ोगे नहीं तो tempo ही बनाऊँगा, रिक्षा ही बनाऊँगा, ठीक है, पढ़ लोगे तो गाड़ी बन जाएगी, 3x is equal to this, 3x की value ये है, तो मैं 3 से काड़ दू, 3,12, ये x की value आ जाएगी, 25,25, अगर x की ये value है, 200, तो 2x की value क्या हो जाएगी, 2x की value we have 200, तो हमारी train की लंबाई 2x थी 200, दूसरी train की लंबाई 100 मिटर थी, अब ये ये बोल रहे हैं, जो हमारी train है, टोल सो पासी से railway platform, ये railway platform को पास करते हैं, 45 second में, तो, कितने second में, तो speed given है, जी हाँ, speed तो वही रहेगी जो इस train की है, platform move नहीं करते, time बता दिया, जी हाँ, फिर से distance push लिया, simple सी बात है, इस crossing के अंदर distance कितना लगेगा, train platform को cross कर रहे हैं, तो train की speed, हमारी वाली train की ये speed है, sorry, train की length, plus platform की length, is equal to, ये total distance cover होगा, distance is equal to speed into time, speed use होएगी हमारी वाली train की, ठीक है, 48 km per hour, इसको meter per second में बतल दो, और time कितना लगा, उसने बता रखा है, 45 seconds है, तो ये simple सी बात है, पर एंदेखें फिर, उसे कट उच्छे सही कटना पड़ेगा, 48, 48, 46, 3, 3, 3 से जाएगा 15 पर, ठीक है, 8, 5, 4, 600, 200 plus what is equal to 600, इस what की value हो जाएगी, 400, platform की length जो है, that is, जाएगी चार्शो, option D, clear, ये बताओ, two trains are running in opposite direction, with the same speed, if the length of each train, is equal to 120 meter, हर एक train की length, इतनी है, तो क्या given है भहिया, distance given है जी, ठीक है, direction बता दी की, opposite direction में, move हो रही है, ठीक है जी, ये चीज ऐसे लिखने की, जरूत नहीं है, जिस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, कि दिमाग में, क्या चल रहा है कि, distance given है, and they cross each other in 12 seconds, और उस crossing का time given है, तो speed मिल जाएगी, कि नहीं मिल जाएगी, तो वो speed ही पूछ रहा है, तो उस crossing का distance कितना है, जी हर एक train की लाइंट 120 meter है, और दो train एक दूसरे को cross कर रही है, 120 प्लस 120, दो train है, दोनो train की लाइंट का सम, तो टोटल distance हो गया सर, 240, distance बटे में, time is equal to speed, time कितना लगा उनको, सर, 12 second लगे, तो 20 meter per second की speed से crossing हुई है, 20, इस crossing का distance हमें पता है, इस crossing का time हमें पता है, crossing की speed निकाली है, तो crossing की speed यह है, 20 meter per second, ठीक, दोनो train की speed, और इस crossing के अंदर, direction क्या थी, सर, direction थी opposite, तो opposite direction में, crossing की speed क्या होती है, दोनों की speed का sum, तो दोनो train की speed का sum है, यह, एक train की speed निया, दोनो train की speed का sum, और दोनों की speed सेम थी, यहनि कि, एक train की speed क्या होईगी, इस से आद्धी, और एक train की speed क्या होईगी, कि अधिर हमेदीच से अधिर 10 मीटर पर शेंड ये का बॉल रहे हैं स्पीड ओफ इच ट्रेन इन क्लोमिटर पर शेकिनल और 20 मीटर पर सेकिंट को बदल लो क्लोमेटर पर आर में बड़ी फ्रेक्शन से मेल्टिप्लाई करके 37 क्लोमिटर पर आर क्लियर है समझे के क्लियर यह बताओ यह देखता हूँ आप करोगे की नहीं कर्दक्राइब बताओ हुँँँ अजी तू ट्रेंस आर मूविंग ऑन टू पैरलल ट्रेख्स बटीन ओपजिट डियरेक्शन दो ट्रेन ओपजिट डियरेक्शन में चल रही है पैरलल ट्रेक्स पे आ रही है यहाँ पर इसकी बात को ध्यान से पढ़ना एक बंदा है जो कि एक ट्रेन में बैटा है एक बंदा है जो कि एक ट्रेन में बैटा है एक पर्षन सीटिंग इन दा ट्रेन पर्षन में बैटा है यह इस ड्रेक्षन में जा रही है और यह इस ड्रेक्षन में आ रही है तो यह यह बता रहे है एक बंदा है जो मालो यहाँ पर बैठा है इस ट्रेन के अंदर इस ट्रेन के अंदर यहाँ पर बैठा है यह बोल रहे है कि यह बंदा है जो उस ट्रेन के अंदर बैठा है जो कि 80 कलांटर परार की स्पीड से मूग कर रही है यह पर्षन इस ट्रेन को पास कर रहा है तो यहाँ पर जो क्रोसिंग है वो कौन से दो object के बीच में हो रही है यहां पर सबसे पहला confusion बच्चों में होता है उनको यह लगता है कि यह जिस crossing की बात कर रहा है यह जिस time की बात कर रहा है यह बात कर रहा है कि यह वाली train इसको cross कर रही है नहीं इस train के अंदर एक बंदा बैठा है उस बंदे की और इस train की crossing है यह person sitting in the train moving at the speed of 80 km per hour passes another train अब हिंदी में पढ़ते हैं देखो 80 km परती घंटा की गती से चलती हुई rail में बैठा एक व्यक्ती दूसरी rail को 18 सेग्ड में पार करता है यह व्यक्ती पार कर रहा है दूसरी rail को यह person पार कर रहा है यहाँ पर जो crossing है वो इस बंदे की और इस rail की है यह बंदा की speed से move कर रहा है sir अगर यह train 80 की speed से move कर रहा है तो बंदा भी 80 की speed से move कर रहा है common sense तो इस बंदे की speed है 80 km per hour मानेंगे तो यहाँ पर दो object कौन कौन से हैं crossing के यह बंदा और यह train if the length of the other train is 1000 meter दूसरी train की length अगर 1000 meter है then तो इसकी speed बताओ तो simple सी बात है भाई बहुत ही simple बात है बताओ है कि नहीं crossing के अंदर तीन चीज़े होती है distance is equal to speed into time आप उचत रहे then it's speed दूसरी train की speed तो इसका मतलब हमें crossing की speed नहीं पता अगर उसने आपसे speed पूछी है तो speed नहीं पता time पूछा है तो time नहीं पता उसने वो चीज़ बताओ ही नहीं होगी speed के लावा सब कुछ बता रखा होगा crossing का distance कितना है इस बंदे की और इस train की crossing है दो object है train और बंदा तो दोनों की लंबाई sum होएंगी ये meter per second में आगी लेकिन ये मांग रहे हैं km per hour में तो पर 2,18 उटे 5 ठीक है जी तो 200 km per hour आगी 200 km per hour क्या है ये इस crossing की speed है हम DST जो लिखते हैं वो इस crossing का लिखते हैं इस crossing की speed है crossing की speed ये किस direction में है सरी SC की speed से उधर और ये इधर तो दोनों opposite direction में जा रहे हैं तो दोनों की speed का sum होगा दोनों की speed का sum 200 है इस crossing की speed क्या होगी जो भी दोनों की speed का sum होगा 200 में से 80 तो ये होगी यानि कि ये 120 km per hour आ रहे है इस train की speed ठीक clear है statement कोच्छे है समझगे कोई भी प्रेशा नहीं नहीं होनी चाहिए अभी ये बताओ train of length 200 मिटर क्रोस इस cyclist coming in opposite direction with a speed of 5 मिटर पर सेक्ड इन 10 सेकंड एक train एक सेक्लिस्ट को क्रोस कर रही है ठीक हैसी इन हाव मस्ट टाइम दा सेम ट्रेन कान क्रोस another cyclist तो यहां से आपको एक चीज मिल जाएगी फिर उसको हम अगले sentence में use करके answer कर देंगा बस यहीं मामला है तो cyclist की तो कोई लंबाई नहीं मानेंगे यह मत बोलना सर शाइक की लंबी होती है उसको ignore करेंगे ठीक है तो हमें distance पता है हमें type time पता है तो total distance हो गया जी दोस्तो distance पते में time time कितना है जी 10 second तो 20 meter per second speed है इस crossing की 20 meter per second में से cyclist की और यह direction क्या थी opposite direction थी तो क्या हुआ होगा यह sum होगा दोनों की speed का opposite direction में जो speed होती है crossing की वो दोनों की speed का sum होता है तो 20 में से 5 meter per second तो cyclist की speed है तो बाकी की 15 meter per second train की speed होगी यह cyclist की ही train की है तो train की speed मिलगी जी हाँ मिलगी अब यह क्या बोल रहे है यह बोल रहे हैं कि यही train किसी दूसरे cyclist को जो opposite direction में जाहरा है 10 meter per second की speed से कितनी देर में cover करेगी ठीक तो distance क्या होगा क्रोसिंग का सरसिरफ train की length क्योंकि cyclist की length नहीं matter करेगी तो train की length है 200 meter ठीक है distance upon हमने निकालना क्या है हमने निकालना कितना time तो distance upon speed is equal to time train की speed है 15 meter per second cyclist की speed है 10 meter per second total sum कितना हो जाएगा जी 15 plus 10 25 opposite direction है न 25 की speed से crossing होईगी ठीक असान यह क्योंशन आसान हो रहे है कि नहीं आपके लिए आपके लिए and a lamb post in 10 seconds and the speed of train will be 50 by 4 25 by 2 18 बटे 5 2 निम्मे 5 45 वाजाएगा इस कांसर कितने एजी लिए आपने काले तो देखो जो moving train है वो किसको पार करिया platform को तो जब train platform को पार करेगी तो वो कितनी लंबाई travel करेगी इस crossing में कितना distance travel होगा खुद की length plus platform की length तो train ने खुद की length train की length मैंने माल लिए t खुद की length t plus platform की length कितनी है 50 मिटर इतने distance को cross करने में और इस distance को cross किस speed से हम कर पाएंगे क्या platform move हो रहा है नहीं जब platform तो move नहीं होते तो इस crossing की जो speed है वो train की speed यूज होएगी जी हाँ तो train ने train की speed यूज हुई है train ने इस का मतलब इस distance को train ने cover किया है अपनी speed जी हाँ train ने खुद की length plus 50 मिटर cross करने में 14 second ले लिए और उसने क्या बताया है कि and a lamp post train lamp post को 10 second में cross करती है तो जब train lamp post को cross करती है तो कितनी length travel करने बढ़ती है उसको खुद की length जीतनी lamp post की length को तो हम ignore करते है तो यानि की t meter train ने t plus 50 मिटर cross करने के लिए 14 second लिए और train ने t second t meter cross करने के लिए 10 second लिए दोनों situation को compare करना चाहा उपर वाली situation में train ने 4 second extra लिए है क्यों train इस distance को चलने में 10 second लेती है तो total 14 लिए है यानि की 50 मिटर के लिए 4 second लेती है तो train 50 मिटर इतना distance इतने time में चल देती है तो distance upon time is equal to speed train 50 मिटर 4 second में चल देती है यह इसकी speed है kilometer per hour में चाहिए तो 18 बटे 5 कर लो that's it ठीक है 5 को के 20 20 से काटूँगा 0 से इसको काटूँगा 2 निमे अठार 45 ठीक है clear है ऐसा ही एक और question दू ठीक है यह situation मैंने वहीं पर compare कर ली थी कि निचे वाली situation में तो train को खुद की length cover करनी पड़ रही है खुद की length जितना चलना पड़ रहा है उसके लिए इसको 10 सेकंड लग रहे है उपर वाली situation में इसको खुद की length plus 50 मिटर चलना पड़ रहा है उसके लिए इसको 14 सेकंड लग रहे है उपर वाली situation में extra distance कितना चलना पड़ रहा है 50 मिटर extra time कितना लग रहा है 4 सेकंड यानि कि उस 50 मिटर के लिए वो 4 शेकिन ले रही है तो 50 पटे 4, 25 पटे 2, 18 आपटे 5 अब इसको कर लोगे बताओ कम से कम लिख के गरो पहले को सिस करोगे आप इसको mentally करो mentally ही कर पाओगे लिखने के जरूतीन यह train traveling with uniform speed crosses two bridges of length 300 मिटर और 240 मिटर तो उपर वाली situation में वो खुद की length और 300 मिटर इतना distance travel करेगी निचे वाली situation में खुद की length और 240 मिटर इतना distance travel करेगी उपर वाली situation में कितना extra उसको चलना पड़ रहा है सर 6 मिटर एक्स्टर चलना पड़ रहा है उसने time कितना extra ले लिया सर उसने 3 सेकंड एक्ट्र टाइम ले लिया तो उसे 60 मेटर के लिए उसने 3 सेकंड टाइम ले लिया भाई 20 मेटर पर सेकंड है उसकी स्पीड उस 60 मेटर के लिए उसने 3 सेकंड ले लिया 20 मेटर पर सेकंड उसकी स्पीड है किलमेटर पर आर में पूछ रहे हैं तो कोई दिक् की speed मिल गई जी हाँ आपको ये मिल गए ना कि वो train जो है वो 60 मेटर चलने में वैसे speed निकालने की विज़रूथ नहीं है लेकिन ये एक हिज़ाब की speed ही है कि 60 मेटर चलने में 3 second ले रही है ये speed ही तो है ना इतने distance को इतने time में करिये 60 मेटर चलने में उसको 3 second लग रहे हैं तो 60 मेटर का कितने गुणा ही है तो ये 5 गुणा है तो 3 का 5 गुणा 15 यहाँ पर उसको 15 second लगेंगे 300 मेटर चलने में उसको 15 second लगेंगे लेकिन इस situation में total second उसको लग रहे हैं 21 गई तो बाकिके 6 second कहां गयी सर वो train खुद की length को cover करने में यूज कर रही है train को 2 द्रेकी length चलने है खुद की length plus platform की length खुद की length के लिए बाकिके 6 second यूज कर रही है 6 second में 120 मेटर जा सकती है अंजी सर वही उसकी length है 6 से गिन में खुद की लेंद कवर कर रही है, दूसरे तरिक कैसे इसको कर रहा हूँ, एक बार यह देखो, एक बार यह देखो, स्पीड निकाल के भी कर लेंगे, अब कर रहा हूँ, एक बार यह देखो, स्पीड निकाल कर रहा हूँ, एक बार यह देखो, एक बार यह देखो, करना पड़ रहा है फिर च्यार्श्व मीटर एक्स्टा ट्रेवल करना पड़ रहा है जी हां उस च्यार्श्व मीटर डिस्टेंस के लिए उसको कितना एक्स्टा टाइम लग रहा है फिर चालीस सेगंड लग रहे है ठीक है तो उसकी स्पीड कितनी होगी दस मीटर पर सेक्ड ठीक है अंजी सर ट्रेन की स्पीड दस मीटर पर सेक्ट होगी तो ठीक है सो सेकिंड में अगर एक सेकिंड में वो दस मीटर जा सकती है तो सो सेकिंड में कितना जाएगी तो सो इंटू दस सर हजार मीटर चली जाएगी यानि कि यह हजार मीटर है अब मैं इसकी स्पीड निकाल कर कर रहा हूँ तो 1000 में से 800 मिटर तो प्लेटफॉर्म की लें थे 200 मिटर ट्रेन की लें थे फिर नीचे यूज़ कर लो ट्रेन की स्पीड 10 मिटर पर सेकंड है तो 60 सेकंड में उसने 60 इंटू 10 600 मिटर की दूरी तै कर लिए होगी 600 में से 400 यहां पर रहा है 200 ट्रेन के लें थे जब हम चीज़ों को क्लेर कट देख पाते हैं तो आसान हो जाती है जितनी बेसिक्स की कलारिटी आपको होगी चीज़े उतने ही आसान हो जाएं क्या ग्वन है क्या निकालना है ठीक है अब मैं चाहूंगा इस situation के प्राप थोड़ा सा टाइम दे मैं आराम से पानी प्यूंग वीडियो को पॉज ना करें प्रिसको करने के खोशिए असान question है अगर ठीक direction में सोच पाई हां जी तू परसंस आर वोकिंग इन दा सेम डिरेक्शन अडरेट्स अफ त्री किलमेटर और शिक्स किलमेटर पर आर दो बंदे हैं सेम डिरेक्शन में मूव हो रहे हैं तीन किलमेटर और शे किलमेटर पर हार की स्पीड से ट्रेन कम्स रणिंग फ्रॉम बिहाइंड एंड पासी स्थेम इन नाइन सेकेड और टैन सेक्ड तो दो बंदे हैं मालो यह एक बंदा है यह एक बंदा है यह ट्रेन है यहां से ऐसे आई और एक बंदे को यह तीन की हंजी सर बंदे भी उधर मूग हो रहे हैं इस बंदे को जब train ने cross किया 10 km पर आर वाले को कौन सी speed से travel किया यह जो 6 km पर आर वाला बंदा है यह उस direction में थोड़ी सी तेजी से चल रहा है तो इसको cross करने में थोड़ा से ज्यादा time लग जाएगा क्योंकि यह भी train के साथ ही च तो दो situation है इस बंदे को cross किया तो 9 सेकंड लिए इस बंदे को cross किया तो 10 सेकंड लिए crossing के अंदर distance कितना travel हुआ train के लिए जितना बंदों के लिए तो हम consider नहीं कर रहे है very good nice point ठीक है तो दोनों crossing का time कितना है दोनों crossing का time है sir 9 सेकंड और 10 सेकंड ठीक है तो time का ratio है 9 इस टू 10 तो speed का ratio क्या होगा speed का ratio होगा 10 इस टू 9 यानि कि इस crossing के अंदर इस crossing के अंदर जो speed है और इस crossing के अंदर जो speed है उनके बीच में उनका ratio है 10 is to 9 वैसे उन दोनों के बीचे में फरक क्या होएगा सर 3 km पर आर का होएगा क्यों इस बंदे को train ने cover किया होएगा T-3 speed से इस बंदे को cover किया होएगा T-6 speed से 3 का फरक हैं इन दोनों में 3 का फरक आया होगा net crossing की जो speed रही होगी तो ratio में तो फरक एक का है actual में 3 का है तो क्यों ना 3 गुना कर दे यहाँ पर तो 30 km पर आर की speed से और यहाँ पर 27 km पर आर की speed से crossing हुई है यह crossing की speed है क्योंकि यह crossing का time है उतने distance को travel करने के लिए यहाँ पर 9 second लगे यहाँ पर 10 second तो यहाँ पर इतनी speed से तो distance travel हुआ यहाँ पर इतनी speed से तो यहाँ पर यह उस बंदे को cross करने की speed है 3 km वाले को तो train की speed कितनी होगी train ने क्या आपनी speed से उसको cross कर दिया होगा नहीं train ने t-3 से इसको cross किया होगा तो यह t-3 है t-3 train की speed से 3 कम है यह train की speed तो 33 है कि यह फिर टेन की स्पीड से छह कम है, से से को क्रोश किया हएगा तो यह स्पीड से छह कम है, इसमें 6000 टेन की स्पीड हीगी इसमें 30 टेन स्पीड त्रन की वित रहा रहा है, Task नहारों सHANया मत्री में और ओर सर एक और क्वेस्टन करना चाहेंगे आप ऐसा बताओ उसी टाइप का है एक्जेक्ट्लिव ऐसा नहीं है अलब टाइप भी थुड़ा सा लगी बहुत सकते हैं उसी लेवल के इंडरस्टेंडिंग का है चलो बताता हूं आपको समझार हूं एक ट्रें ने इसको पास किया ठीक है तो इस ट्रें ने इसको 3 सेगड़ेन पास कर दिया और इस ट्रें ने इसको 4 शेक्ड़ेन में पास कर दिया तो जिसने च्यार शेक्ट में पास किया हो तो यह मंदी स्पीड पे चल रही होएगी उसको ज्यादा टाइम लग गया जब इस ट्रेन ने इसको पास किया तो टोटल डिस्टन्स कितना कवर करना पड़ा उस क्रोसिंग के लिए ट्रेन को खुद की लेंद बंदे की लेंद तो मैंटर नहीं करती है इस क्रोसिंग में भी ट्रेन को खुद की लेंद जितना डिस्टन्स लना पड़ा जी हां दोनों ट्रेन की लेंद सेम है जी है तो दोनों crossing के अंदर जो distance सला गया मलब ये train और ये train same distance cover करती है ये 3 second में ये 4 second में distance same है तो time का क्या ratio है 3 second and 4 second तो speed का क्या ratio होगा दोनों train की का 4 is to 3 दोनों train की speed का ratio 4 is to 3 होगा ठीक टाइम टेकन बाइट रेंस टू पास इस अधर train एक दूसरे को पास करने में कितना time लेंगी बताओ कैसे करें इसके बाद यार ना तो train की length की even कैसे करें speed का ratio है actual speed नहीं है तो आप क्या करो यहाँ पर आप माल लो इसकी जो speed है ये 4 है ये 3 है तो total distance मैं माल लेता हूँ 3 चोके 12 बारा यूनिट strain की length चया रती है 12 यूनिट strain की length 12 यूनिट ये 12 मीटर भी नहीं है 12 किलोमेटर भी नहीं है 12 यूनिट है तो इसकी speed क्या हो गई 3 यूनिट पर second 4 यूनिट पर second 3 यूनिट पर second मुझे क्या निकालना है ऐसे question हमने किये है relative speed के अंदर ऐसे 2 question मैंने आपको करवाए है हमें सिरफ ये निकालना है ये एक दूसरे को cross करने में कितना time लेंगी वो हम निकाल सकते हैं तो इस ट्रेन की length 12 यूनिट इस ट्रेन की length 12 यूनिट 12 और 12 24 तो 24 यूनिट डिस्टेंस कवर करने में कितना time लेंगी इनकी speed का sum क्या है 4 और 37 7 यूनिट पर second ये देखो यूनिट से यूनिट कट गया है तो 27 बटे 7 सेकिंड 7 ती यह किस तीन तीन बटे 7 सेकिंड यह answer हो से है तीन तीन बटे 7 सेकिंड ये एक्जाम में इसको ऐसे लिखना जरूरी नहीं है कि यूनिट है यूनिट है ये तुम आपकी बेसिक्स की अंडर्स्टेंडिंग को स्ट्रॉंग करने के लिए ऐसे बता रहा हूँ ठीक है जी ये बताओ इस टाइब के question पूछे जा रहे हैं आसकल कई CPU में CGL में कई बार ये पूछे गए हैं तो देखो CHSL में अपकर पाऊगे कि नहीं ट्रेक्ट रैविढिंग अट्रेवलिंग अट्रेस्ट लॉफ्ट क्लोम्य पर लूफला से चल रही है और दोश्टह में क फेट스कण में क्री platform को वो 30 second में cross कर रही है ठीक है and overtook तो ये उसके बाद उसने अगली situation बता रही है कि एक man को भी overtook कर रही है तो यहाँ पर इसको मैं लिख लू distance is equal to speed into time तो train की length मैंने माल ली है GT तो train जब एक platform को cross करती है तो total distance travel करती है train की length plus platform की length तो t plus 200 ये हो गया distance इस crossing का distance is equal to speed into time crossing की speed क्या हो जाएगी x km पर hour लेकिन ये मीटर में है तो train की लाएं थी मैंने मीटर में मानी क्योंकि मैं ऐसे confusion नहीं करना चाहता है इसको km में मानू speed km पर hour में है तो क्यों नहीं इसको भी मीटर पर second में कर दें कर दी time कितना लगा भाई time लगा जी 30 seconds ठीक है लिख लिया मैंने जो भी लिखना अगे and this train over took a man walking in the same direction एक बंदा same direction में जा रहा था तो बंदे को cross करने के लिए उसने खुद की length जितना distance travel किया है जी हाँ sir तो distance train की length जितना distance is equal to speed कितनी speed से train की speed x है बंदे की speed 6 है x minus 6 km पर आ रहा minus क्यों किया same direction में है लेकिन meter per second में बदलो 5 बटे 18 time कितना लगा मेरे भाई time लगा जी 20 seconds that's it अब सरी इसका क्या करें वो आप बताओगे क्या क्रों मैं इसका x की value निकालनी है क्या क्रों दो variable है t और x क्या क्रों ये ना क्रों कि t की value यहां से उड़ा कर यहां पर रख दू t की value यहां पर ये t की value है उपर वाली equation में रख देता हूँ x सी रह जाएगा दोनों तरफ solve कर लेंगे nice idea है न ठीका भी रख देते हैं तो t की value को मैं यहां पर रख रहा हूँ t की value को मैं simplify कर रहा हूँ देखो उपर भी 5 बटे 18 into x है नीचे भी 5 बटे 18 into x मैं रखना चाहूँगा करने को मैं काट भी सकता हूँ लेकिन तक ही calculation आसान रहे बटे में 18 रहेगा denominator same नहीं करना पड़ेगा बाद में उसके बाद हाँ इसमें 6 को काट देता हूँ इसमें मैं कोई interested नहीं हूँ मैं x के साथ बस 18 रखना चाहरा था तक ही यहां आपर में simplify करता हूँ 6, 3, 18, 25, 100 बटे 3 minus 100 बटे 3 यह है t की value तो t की value प्लस में 200 is equal to इसको solve कर लेते हैं 35,500, 1500 बटे 18 x जब यह solve टे 18 x उधर जाएगा तो देखो अब हुआ ना फाइदा 150 minus 150 by 18 x अब कर लेंगे simplify अब क्या दिक्कत है काटना पीटना होएगा तो 200 minus solve टे 3 तो 3 into 200, 600, 600 minus 100 500, 500 बटे 3 that's it, खतम कहानी अब बोलो में कौन रोकेगा 550 से यह 10 पर जाएगा 3 से के 18 6 उपर आकर multiply हो जाएगा x is equal to 60 60 km पर आर यह मत बलना सर यह तो meter per second में था यह kilometer per hour में था x तो kilometer per hour में ही है मैंने 5 बटे 18 से गुणा करके यह पूरी value meter per second में है x कुद तो kilometer per hour में ही है मैंने kilometer per hour में ही रखा था answer is option is it clear or not यह बताओ a passenger train and a goods train are running in the same direction on the parallel on parallel railway track same direction में जा रही है if the passenger train now takes three times as long to pass the goods train as when they are running in opposite direction इसका मतलब समझो कि यह बोल रहे हैं कि passenger train और goods train same direction में जा रही है passenger train भी इस direction में जा रही है goods train भी इस direction में जा रही है passenger train goods train को overtake करने में अब if the passenger train now takes three times as long to pass the goods train passenger train goods train को pass करने में तीन गुना time ले रही है किसके comparison में as when they are running in opposite direction जब वो opposite direction में run कर रहे थे उसके opposite में यानि कि ये passenger train जब goods train का opposite में आती है उसके comparison में अब 3 गुना time ले रही है अगर time अब 3 गुना लग रहा है तो इसका अमलब speed तब 3 गुना थी crossing के अंदर distance तो semi cover हो रहा है ना भाई दोनों की length का sum ये अब 3 गुना time ले रही है यानि कि जब ये एक दूसरे के opposite में आती है तो इनकी speed तीन गुना हो जाती है अब इनकी speed उसके comparison में one third है point समझे मैं रहा है कि नहीं मैं फिर से बताता हूं एका दे बच्छे बनाए कि ये बोल रहे हैं और यहां पर एक बात तो ये पता लगते है कि passenger train के speed जाता है क्यों sir क्यों कि जब same direction में जा रही है तो passenger train इसको over take कर पा रही है slow speed वाली कभी भी over take नहीं कर पाती है ये इस गाड़ी को है ना ठीक ये बोल रहे है कि passenger train जब goods train को अब same direction में over take कर रही है तो इसको तीन गुणा time लग रहा है किसके comparison में जब ये opposite direction में कर रही थी यानि कि opposite direction में इनकी speed तीन गुना थी क्यों क्यों क्योंकि opposite direction में some matter करता है तो याने कि passenger train की speed में ने p माल ली goods train की speed में ने z माल ली p plus z और p minus z इसका ratio 3 is to 1 है इन दोनों की speed का सम तीन गुना है इन दोनों की speed की difference और यहाँ पर component वो डिविडेंडों लगाओगे तो p by g component वो डिविडेंडों क्या होता है algebra में आप सिखोगे तीन प्लस hr तीन माइनस एक दो 2 is to 1 आगे सीख लेना algebra ठीक तो 2 is to 1 उनकी speed का ratio हो जाएगा what is the ratio of speed of passenger to the goods passenger to the goods 2 is to 1 ठीक है ठीक है एक एक बंदा है इस बंदे का नाम है 1 यहाँ पर एक बंदा है इस बंदे का नाम है 2 ठीक है इनके गरवालों ने ऐसे ही नाम रखके मैं कुछ नहीं कर सकता है ठीक है बाए मिरको मत बोला इस बंदे का नाम है 1 इस बंदे का नाम है 2 तो यहाँ पर जो हम concept कर रहे है वो क्या कर रहे है time taken to reach destination after meeting यह दोनों बंदे ऐसे चल रहे हैं और यह same time पर चलना start करेंगे ठीक है यह कहीं न कहीं मिलेंगे यह कहीं न कहीं मिलेंगे बीच में तो जब ये मिल लेंगे time taken to reach the dictionary, after meeting, जब ये एक दूसरे को मिल लेंगे, तो उसके बाद ये जो time लेंगे, destination पर पहुंचने में, यानि कि one जो हो यहाँ पर पहुंचने में, two जो हो यहाँ पर पहुंचने में, तब यह जो time लेंगे, उसका जिकर हो रहा है, कि जब दो चीज फिर कहानी को start, इनकी कहानी को start करते हैं, फिर मैं यहाँ पर आपको दो, तीन चीज़े बताऊंगा, ध्यान से सुने, फिर उनको अपने notes में लिख लिए, तो ये दोनो simultaneously एक time पर चलेंगे, और ये बीच में कहीं न कहीं मिलेंगे, क्यों, क्योंकि इस आपकी speed तेज है, तो ये थोड़ा सा ज्यादा distance travel कर लेगा, ये simple सी बात, जो पहला बंदा है, उसकी speed को मैंने माल लिया है, जी S1, ये S1 की speed से, इसलिए मैंने 1 और 2 नाम रखके थे, A और B रखता, 1 और 2 अच्छा रहते हैं, 1, 2, ऐसे, इसकी speed है S1, ये पहले वाला बंदा S1 की speed से इधर आ र दूँ, A, और यहां पर हो गया B, ठीक है, ये M हो गया, जहां पर ये दोनों meet हुए, ठीक है, तो मेरी बात तो कोई ध्यान से सुनते रहेगा नहीं, तो miss करोगे, ठीक, S1 बंदे ने A से लेकर M तक जाने में, और S2 बंदे ने, स्चोरी, number 2 बंदे ने जिसकी speed S2 है, उसने B से लेकर M तक आने में, same time लिया है, same time तक वहाँ पर पहुंच गए है, और मिल गए है, तो यहां पर इसने यहां से यहां तक जो time लिया, उसको मैंने माल लिया T, T seconds, T, R, जो भी है, मैंने T unit, और इस बंदे ने यहां से लेकर यहां तक जो time लिया, वो भी हो गया T, दोनो same time लेकर यहां पर पहुंच गए, उसके बाद पहले बंदे ने यहां से यहां तक M से लेकर B तक जो time लिया, वो मैंने माल लिया T1, पहले वाले बंदे की सारी चीज़े नीचे लिखी है, दूसरे वाले की उपर लिखी है, उपर वाले बंदे ने यहां से यहां तक जो time ल यह relation बहुत ज़्यादा यूज हुई है 100% questions के अंदर यह ही हुई है यहां से लेकिन मैं आपको दोनों बता दूंगा second relation है कि भाई S1 बटे S2 is equal to under root T2 बटे T1 पहले बंदे की speed और दूसरे बंदे की speed का जो ratio है वो equal है किसके पहले बंदे के सामने दूसरे बंदे का time लिखना दूसरे बंदे के सामने पहले बंदे का time लिखना यह time कौन सा है जो इन्हों ने मिलने के बाद cover करने में distance को cover करने में use गया था और उसको हम करेंगे ये अंडर, 1 के सामने 2 आएगा, 2 के सामने 1 आएगा और वो होएगा अंडर, ये दूसरा रिलेशन, ये रहे मेरे भाई, तीसरा रिलेशन क्या हो सकता है, तीसरा रिलेशन ये हो सकता है, ये अगर हमें total distance निकालना हो, याने की AB की लंबाई निकालने हो, AB की लंबाई, तो यहां से क्या होएगा, आपको S1 और S2 दोनों मिल जाएंगे, तब ही आप AB की लंबाई निकाल पाऊगे, इस रिलेशन से S1 और S2 दोनों मिल जाएंगे, AB की लंबाई, अगर आप S1 की ट्रम में निकालना चाहो, ये कैसे आई है, हम आपको बताऊँगा, tension मतलो, तो S1 बंदे ने T टाइम लिया, यहां से यहां तकाने में, जी हां, और यहां से यहां तकाने में T1 टाइम लिया, जी हां, तो distance क्या होता है, speed into time, तो इस बंदे की speed है S1 और time इसने लिया T प्लस T1, आप ऐसे भी distance निकाल सकते हो, ये फिर दूसरे बंदे के हिसाब से निकाल सकते हो, दूसरे बंदे की speed है S2 और उसने time लिया T प्लस T2, तो सरी ये T और T2 ये आपके पास होएंगे, तभी आप distance निकाल पाऊगे है सारी, clear, अब मैं बतात हूँ कि ये आई कैसे, देहां से सुने, यहीं पर बताएं, यह relation मेरे को दूसरे उस पर बतानी थे ना, अभी तो इरेजर मैं इनको erase कर देता हूँ, let me erase them, यहीं पर प्रूव कर लेते हैं, डाइगराम के सामने प्रूव करना, फिक रहेगा, देखो, तो भाई, इन दोनों को प्रूव करने के लिए, देखो जरा ध्यान से, मैं इस distance को देख रहा हूँ, इस distance को, A से लेकर M तक, यह distance कितना है S1 के टरम से, मैं S1 के टरम से में S1T, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यह वहाँ पर लिखते हैं, फिर मैं बाद में आपर लिख, यह distance है S1T, इस distance को, यह जो S1T है, दूसरे बंदे ने, इस बंदे ने, जब इस speed से cover किया, S2 speed से, तो इसको T2 टाइम लगा, S2 speed से, इसको T2 टाइम लगा, clear है, यह फिर इसको दूसरे बंदे से भी लिख दे है, वो भी अच्छा रहेगा, S1T, ना, फिर divide करेंगे, आ जाएगा, यह फिर ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, यह बात समझ गए, कि यह जो distance है, A से लेकर M तक, S1 बंदे ने T टाइम में कर लिया, तो S1 इंटू T, और यही distance मैं बोल सकता हूँ, S2 बंदे ने T2 टाइम में कर लिया, S2 इंटू T, S2 इंटू T2, ठीक है, यह फिर मैंने क्या क्या है, मैंने S2 को नीचे लेगती है, मैं यही बोल रहा था, इसको वहाँ पर भी बेच सकते हो, कैसे भी समझ लो, क्यों गई पहली equation, इसका proof आफ को exam में काम ने आएगा, जस्मा आपको दिखा रहा हूँ कैसे हुआ, इतनीक brainstorming तो हमारी होनी चीए, ठीक है, अब मैं इस distance की बात करा हूँ, इस distance को मैं दोनों बंदों के form में लिखू होंगा, बस उसी से proof हो जा रहा है, इस distance को नीचे वाले बंदे ने, वो, उपर वाले बंदे ने, s2 की speed से t time में किया, s2 की speed से t time में किया, और नीचे वाले बंदे ने इसी distance को s1 की speed से किया, तो distance upon s1, उसको t1 time लग दाया, अगर आप इन दोनों equations को multiply कर देंगे मेरे साइड पर आएगा, t1 into t2 और left-hand side पर क्या आएगा, एक बार देख लेते हैं, देखो, s1 t, पटे में, s2, गुणा में, s2 t, पटे में, s1, is equal to t2 into t1, या आया है न, इदर देखो, s1 से s1, s2 से s2, t square is equal to this, therefore t is equal to under root t1 into t2, clear, दूसरी, अगर मैं पहले वाली को दूसरी वाली से डिवाइड कर दूँगा, s1, t, बटे में, s2, इसको में डिवाइड कर रहा हूं, इससे, s2 t, बटे में, s1, is equal to t2, बटे में, t1, एक बार multiply किया, एक बार divide किया, उससी से बन जाएगी बात, t से t कट गया, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, s1 का square, उपर तो, और नीचे आ रहा है, s2 का square, is equal to t2 upon t1, मैंने आपको क्या बताए था, under root कर देते हैं, square को यहाँ से अटा के, s1 के सामने क्या आएगा, s1 के सामने आएगा t2, s2 के सामने आएगा t1, और under root लगाना है, तो दो relation है, अब मैं इसको फिर से बता रहा हूँ आपको, क्या बता रहा हूँ, देखो ज़रा ध्यान से, कि यहाँ पर दो relation है, mainly जो अपने काम आएंगी, सबसे ज़्यादा जो काम आने वाली relation है, जो आज तक exam में जिसको पर question पूछे गए, वो बता देता हूँ, कि पहले बंदे और दूसरे बंदे की जो speed का ratio है, s1 और s2, इनकी speed का ratio है, वो क्या है, जो भी इनोंने एक दूसर time का जो ratio है, एक बात तो आपको clear है, कि जो speed का ratio हो, time के ratio से reciprocal होता है, तो उससे भी याद रख सकते हो, आप तोड़ी से, s1 के सामने क्या आएगा, s1 के सामने आएगा t2, मिलने के बाद इसने t2 time लिया है, sorry, s1 ने मिलने के बाद t1 time लिया है, s2 ने मिलने के बाद पहुंच इसने में t2 time लिया है, लेकिन उसका आपने reciprocal करना है, s1 के सामने t2 distance लिखना है, s2 के सामने t1 distance लिखना है, और under root लगाना है, ये चीज, इस चीज के ओपर बहुत ज़्यादा question पूछे साथ है, दूसरी चीज, याद रखनी आसान है, t1 into t2, ले रहे हैं, जब तक formula बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो, मैं आपको लिखवाता नहीं, मैं आपको रखने की बोलता नहीं, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए बोल रहा हूँ, सिद्धे marks कर जाएंगे, सिद्धे question आते हैं, इसके उपर आज तक सारे question आई, इसके उपर नहीं आई है अब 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 समझाने के लिए बना रहा हूँ, two trains a and b, start from station x and y, towards y and x respectively, train a x से start कर रही है y की तरफ, ओ train b जो है y से start कर रही है, a की तरफ, ठीक है, ऐसे लिख लेते हैं ठीक, after passing each other, एक दूसरे को इन्होंने कहीन कहीं पर पास किया होगा, after passing each other, they take 4 hours 48 minutes, तो पहले एक के बारे में बता रहा होगा, 4 hours 48 minutes, and 3 hours 20 minutes, to reach y and x respectively, इसको y पहुचने में, मिलने के बाद इसको इतना time लगा, और इसको इतना time लगा, मिलने के बाद destination पर पहुचने में, तो यह कह है time after meeting, मिलने के बाद कितना time ले रहे हैं पहुचने में, तो इसी के लिए मैंने आपको relationship बताई है, क्या, यह बताई है a और b है न, speed of a, पटे में speed of b is equal to under root time of b upon time of a, a के सामने b का time, b के सामने a का time, that's it, उसने speed का ratio आप से पूचा है, तो अभी कर देते हैं, तो a के सामने b का time लिए पर b को कितना time लगा, 3 गंटे 20 minutes, इसको आप क्या करो, यह तो गंटों में बदल लो, यह मिन्टों में बदल इसको लगे जी 200 minutes, इसको लगे जी 200 minutes, b को, a को कितना time लगा, 4 गंटे का मतलब है, 240 minutes, 240 हो यह हो जाएंगे, 288 minutes, दोनों को सेम unit में रखो, अभी आपको S1 और Sb का ratio मिल जाएगा, 212, 244, तो 100 का अंट रूट आ गया 10, 144 का आ गया 12, तो 10 बटे 12, यानि की 5 बटे 6, यहीं पूचा है क्या, if speed of train A, if train A is moving at the speed of 45 km पराद, यानि की 5 की value अगर 45 है, तो 5 इन में 45, तो 6 नहीं में 41, इसकी हो जाएगी 44, are we clear, आगे बढ़ जाओ, बताओ, A and B started their journeys from X to Y and Y to X respectively, ठीक है, after crossing each other, A and B completed the remaining parts of their journey in this much and this much time, तो हमें समझ में आ गया कैसा question है, एक दूसरे को मिलने के बाद, बाक्की जरुने को इतने इतने time में cover किया, ठीक है, if the speed of B is equal to, तो simple सी बात है, speed of A upon speed of B, अब A के सामने क्या लिखोगे, under root B का time, जल्दी से बताओ भाई, पहले A का time लिख देते हैं नीचे, पहले उसने A का time बताया है, 6, 1, 8 hours, 8, 44, 49, A का time B के सामने लिख दिया, ठीक है, अब B का time क्या है, 8, तो यह मैंने उपर लिख दिया, अंडर root solve करोगे तो यह आजाएगा, 8 बटे साथ, यह इनका ratio आगा, उसने क्या बताया है, speed of B, the speed of B is equal to 28, 7 का चाहर गुना, the speed of A will be 8, तो के 32, that's it, actual question है, exam में आया हुआ, CGLT रटू का, और बो, clear है, directly हो रहा है, यह बताओ, A and B start moving from place, X to Y, Y to X, वैसा equation, X से Y, Y से X, आगे पता चलेगा, भी थो नहीं पता चला गाए, at the same time, on the same day, after crossing each other, A and B take, एक दूसरे को cross करने के बाद, वो इतने और इतने घंटे लेते हैं, to reach the respective destination, time after meeting, मिलने के बाद का time बताया चाहिए, time after meeting का, तो कोई दिक्त निया भाई, speed of A, बटे में speed of B, is equal to under root, A को कितना time लगा, A को इतना time लगा, तो यह B के सामने लिखूँगा, 9, 5, 45, 4, 49, 49, बटे 9, यह मैं B के सामने लिखूँगा, 9, 49, 9, tier 2 का question है, पिछले वाला, 2018 के tier 2 में, यह 2019 के tier 2 में देख लाऊ, consistency, ठीक, तो 9 is to 7, if the speed of A, यानि कि 9 unit की value कितनी है, 33, 9 unit की value, 33 है, तो 1 unit की value हो जाएगी, 33 बटे 9, और 7 unit की value, पूचिए, 7 unit की value हो जाएगी, 3, 39, 3, 11, 37 बटे 3, तीन दुनी छे, 3, 15, 25 बटे 3, ठीक है, ले रहे, यह बताओ, पी एंड क्यू स्टार रुनिंग साइमिल्टेनियसली, 1 from point A to point B, 1 A से B की तरफ जा रहा है, 2 from point B to point A, 1 B से A की तरफ आ रहा है, B की जो speed है, वो 6 फिफ्ट of Q की speed है, याने कि अगर Q की speed 5 है, तो B की speed 6 है, ठीक है, after crossing Q, P takes 2 and half hours to reach B, how much time does Q take to reach A after crossing, अब की बार उल्टा हो गया, वो कर क्या रहे थे, वो time का ratio बता रहे थे, speed का ratio हम निकाल रहे थे, अब की बार उसने speed का ratio बता दिया, time का ratio निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ये तो clear है न, ये clear है, speed of A, बटे में, P and Q start running simultaneously, बंदो के नाम आपकी बार P और क्यों है, speed of P, बटे में speed of Q, is equal to, time of P, बटे में, sorry, time of P, time of Q, बटे में time of P, तो पहले क्या हो रहा था, वो ये बता रहा था, ये पूस रहा था, आपकी बार इसका ratio बता दिया, ये पूस लिया, उसने speed of P क्या बताई है, वो six-fifth बताई है, क्योंकि, क्योंकि speed में ने 5 माल ली, तो P की speed इचाए होगी, that is equal to under root, उसने एक का time बता दिया, दूसरे का time निकल जाएगा, कोई जिक्कती निया, clear है, दोनों तरफ square कर दू, square कर रहा हूँ, तो ये आजाएगा 36, बते, इस equal to, उसने क्या बताई है, किस का time बताई है आपको, उसने आपको बताई है P का time, तो P का time कहा पर लिखना है, P का time Q की speed के सामने लिखना होता है, क्योंकि तो यहाँ पर लिखूँगा, तो यहाँ पर लिख देता हूँ, 2 दूनी 4 और 5 बते 2, ठीक है, और फिर उपर मैं क्या लिखूँगा, उपर मैं लिखूँगा Q का time, time of Q, that's it, Q का time पूचा है, कि Q को कितना time लगेगा बाद में, यह निकाल, 25, 25, 2, इसे जाएगा जी 18 पर, 18 बते 5, यहनि कि, उपर निचे 2 से multiply कर दो, तो जाएगा 3.6, जाएगा 3.6, 5 ती यह 15, 3, 3 बते 5, आज 3 गंटे और शाट से गुना करूंगा, 36 मिनट, 3 गंटे, 36 मिनट लगे, 3, 36 मिनट, हाला कि यह गलत है, यह गलत format है, 3 आर 36 मिनट, ऐसे होना जी, अंसर का format गलत है, आप समाज के, ठीक है, 2 बसे, A and B, started simultaneously, from cities, P and Q, towards Q and P, respectively, the ratio of speeds of A and B is this, the buses meet after 11 a.m, meet at 11 a.m, in between P and Q, ठीक है, if bus A reaches city Q at 3 p.m, what is the time, मैं आपको डाग्राम बना के, एक पर समाजा दो, 2 buses A and B, started from cities P and Q, यह P है, यह क्यों है, A यहां से जा रही है, B यहां से जा रही, यह कहीं न कहीं मिलेंगे, जी हां यह मिलेंगे, यह 11 बजे मिलेंगे, 11 a.m, तो देखो, हम एक बात पता है, कि speed of A, बटे में speed of B, is equal to under root, speed of A के सामने, क्या होएगा, time of B upon time of A, that is time of B upon time of A, is equal to 9 बटे 16, यह clear है, अब क्या होएगा, अब वो आपको एक चीज़ का time बता देगा, दूसरी चीज़ का time पूस लेगा, और उसके पास कोई option नहीं है, तो उसने किसी ने किसी एक का time बताया होएगा, उसने क्या बताया है, तो busses हैं, वो 11 a.m पर मिल रही है, इफ बस a reaches ctq at 3 p.m, तो bus a है, यह ctq पर 3 बज़े पहुँच रही है, तो बताओ इसने कितना time लिया, 11 बज़े यह मिली थी, मिलने के बाद यह 3 बज़े पहुँची है, तो इसने total 4 गंटे लिये, तो यह किसकी बात हो रही है, a की, तो time of a, इसने total 4 गंटे लिये, तो 16 की जगए actual में क्या है, 4 आर्ष, यहनि कि 1 फोर्थ चीज़े हैं, तो 9 की जगए actual में क्या होएगा, 9 बाई 4 आर्ष, एक reality 1 फोर्थ है, हमारे ratio से, तो 9 बाई 4 आर्ष लिये हैं, किसने 20 है, तो 9 बाई 4 आर्ष का क्या मत्राव है, चियार दुनी 8, 2 घंटे 15 मिनट, ठीक है जी, कितने बज़े के बाद, मिली तो यह 11 बज़े थी, तो 11 में 2 घंटे जोड़ोगे, तो 1 बज़े के 15 मिनट पर, यह भी पहुंच जाएगी, यहांपर B, यह भी पहुंच जाएगी, इसने इस से आगे, 2 घंटे 15 मिनट लिए है, तो 11 और 2, 1 एक बज़े के 15 मिनट पर, पी-ेम पर यह भी पहुंच जाएगी, ठीक है जी, ठीक है, यह बताऊ, सुरेश स्टार्टे ट्रेवलिंग फ्रॉम प्लेश एक्स टू य और राकेश फ्रॉम वाई टू एक्स अट नाइन अम, दोनों नो बज़े चलना स्टार्ट किया दोनों ने, ठीक है कोई दिख देख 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 अफ्र मीटिंग ऑन दावे, सुरेश और राकेश रीच वाई एंड एक्स इन दिस मैनी टाइम, इन दिस मैनी टाइम, एट वट टाइम डिट दे मीट इच अधर उन दावे, तो ये किस तरह का क्वेशन आम आपको बताता हूँ, ये एक्स से स्टार्ट करता है, ये जो है, ये वाई से स्टार्ट करताए है, शुरेश और राकेश, दोनो नो बाज़े स्टार्ट करते हैं, तो ये कही न कही मिले होंगे, मैने आपको क्या बताया था? मालो, शुरेश ने यहाँ पर टी टाइम लिया है, टी टाइम, दोनों को मिलने में T time लगा है 9 वजे चले हैं दोनों T time में यहाँ पर पहुंच गे उसके बाद सुरेश जो time ले रहा है वो है time of सुरेश after meeting time of ra case after meeting तो वो तो इन्होंने बता रखा है क्या बता रखा है कि सुरेश को लगे हैं जी 3 गंटे 12 मिनट और ra case को लगे है मेरे भाई 1 गंटा 48 मिनट तो मैंने आपको क्या बताया था यह T1 और T2 है और यह T है तो मैंने आपको यह बताया था T is equal to under root T1 into T2 ठीक है इनको कितना time लगा है मिलने में अगर आपको यह निकालना है तो वो क्या हो जाएगा under root तो रेस को कितना time लगा है 12 मिनट गंटों में कनवट कर दो इसको तो 12 मिनट का मतलब होता है 1 by 5 तो 3 1 by 5 मैं गंटों में निकालना चाहरा हूं तो 5 3 15 और 16 बते 5 और ra case को मिलने के बाद कितना time लगा इस 48 को गंटे में कनवट कर दो 48 by 60 12 4 48, 12 5 पांच एकम पांच और चाहर 9 बते 5 तो under root क्या आजाएगा जी 16 का चाहर आजाएगा 9 का 3 आजाएगा चाहर ती बारा पांच और पांच का पांच आजाएगा तो 12 बते 5 कितने घंटे लगे हैं इनको मिलने में ती की वेल्यू ये हैं तो 5 तुनी 10, 2 hours and 2 by 5 24 मिनट और ये चले कितने बज़े हैं चले है 9 बज़े और ये 9 बज़े तो T की वेल्यू है 2 hours 24 मिनट तो 9 बज़ेगे 2 गंटे 24 मिनट बाद तो 9 और 11 बज़े के 24 मिनट पर ये एक दूसरे से मिले हैं clear are we done here of course we are done here तो यहाँ पर आपकी problem on trains मैंने cover कर दी और दूसरा क्या cover कर दिया time after meeting का concept cover कर दिया तो इसके बाद आपको mental test मिलेगा और mental test का संते ने क्या है इक concept lecture कितरे नहीं देखना है इन सारे questions को mentally करना है आकि those steps बार-बार exam में आते हैं उनको mentally करेंगे लिखना skip करेंगे उससे भी time आपका कम लगना start हो जाएगा ठीक है तो हर एक चीज़ का ध्यान रखा है मैंने course बनाएगा कहां पर क्या करना है आपको क्या चीज़ चीज़ चाहिए हलो डियर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं जी concept lecture 8 time and distance का इसके अंदर concept कौन सा होएगा अपना resultant speed इसको आप boats and stream के नाम से भी सानते हैं तो इसको अलग से chapter बना कर भी मैं करा सकता हूँ कि boats and stream है कि फिर actual में resultant speed का concept है कि boat stream पर भी यूज हो सकता है कहीं और भी यूज हो सकता है हवाई जाज या हवा पर भी यूज हो सकता है तो boat and stream का chapter resultant speed के concept के अंदर आता है उसके अंदर हम इसको करने वाले हैं ठीक है जी start करें कि इतने enough question करेंगे कि आप सीख भी जाओगे और शाथ के साथ में आपकी practice भी हो जाएगी हमेशा की तरह है कि आपको एक भी question बाहर से ना करना पड़े तो सबसे पहले मैं आपको concept बताता हूँ बहुत ही प्यारा सा concept है बहुत ही आसान concept है मालो यह नदी है इसके अंदर एक नाव जा रही है यह boat है boat की speed है बी km पर और नाव जो है वह उदर जा रही है नाव को थोड़ी सी और अच्छी बना देते हैं यह लोगी क्लियर है पर में ऐसी होती थी जो boat है यह उदर जा रही है और जो पानी है पानी w km पर आर की speed से पानी जो है पानी उता रहे-溜गी वाटर boat की speed in still water खड़े पानी के अंदर that is 20 km पर आर ठीक है और जो पानी की speed है जो water की speed है that is W km पर आर बहुत ही basic सी बात है अगर मैं आप से ये पूछ हूँ कि भाई अगर ये पानी की दिशा में जाएगी ये boat यानि की downstream जाएगी downstream क्या बोलते हैं कि पानी की दिशा में stream यानि की धारा down यानि की धारा के साथ नीचे क्योंकि पानी हमेशा नीचे की तरफ ही बहता है जहां पर ground थोड़ा सा नीचे की तरफ होगा पानी हमेशा नीचे की तरफ बहेगा तो downstream यानि कि धारा के साथ, पानी के साथ, तो simple सी बात है, बोट की खुद की speed B km पर आर है, पानी की speed W km पर आर है, पानी की direction में ही बहेगी, तो पानी इसको help कर देगा, पानी इसको मदद कर देगा, तो downstream की speed होएगी, B प्लस W km पर आर, ये clear है कि नहीं, तो टे बच्चे को भी ये समझ में आ जाएगा, कि अगर पानी की direction में बोट जाएगी, तो पानी बोट को मदद करेगा, तो जो पानी की speed है, वो भी उसके इंदर एड हो जाएगी, इतनी दूर तक वो जा पाएगी, अगर boat की speed 0 होती, यानि कि मालो आपने एक thermocall का piece डाल दिया नदी के उप इस चीज़े उसके उपर गिर कर बहती रहती है, ठीक है, या फिर अगर आपको swimming आती है, तो नहर जिस direction में पानी जा रहा है, उस direction में तेर कर देखा होगा, कि यह रासान है, उसके opposite जा रहे तो मुश्किल है, क्यों कि आप पानी के खिलाफ जा रहे हो, ऐसे ही, अगर आप धारा के विपरीत जाओगे, हिंदी में क्या बलते हैं, धारा के विपरीत, यानि कि upstream जाओगे, यानि कि यह जो boat है, इसको मैं बोलू कि भाई, तुम इधर जाओ, इधर, पानी उधर जा रहा है, बोट इधर जा रहे है, तो बोट को पानी के खिलाफ काम करना है, तो पान पानी क्या करेगा, पानी की speed negative होईगी, पानी इसको उधर धकेल रहा है, बोट हर एक गंटे में 20 km इधर आ जा रहे है, एक गंटे में 20 km इधर आ जा रहे है, पानी पूरा का पूरा, पानी पूरी की पूरी नदी एक गंटे में 20 km उधर शिफ्ट हो जा रहे है, तो यहाँ अपर Speed क्या हो जाएगी वी माइनस W ये बात क्लियर ही नहीं इलक Andrew Edg याने कि अगर हमें बॉट की स्पीड पता है और हमें पानी की स्पीड पता है तो हमेंगर याऌन स्पीड की बता ही याउय कि क्वोन stream की जो speed है वो क्या है और upstream की जो speed है वो क्या है तो आपको निकालने आनी चाहिए boat की और water की speed तो boat की speed still water में होएगी अलम आपको ये बता दूँ सेहां पर example ले लेते हैं यहाँ पर example ले लेते हैं जो boat की speed है वो मैंने मान ली 10 km पर आर ठीक है खड़े पाने में और जो पानी की स्पीड है वो मैंने मान ली 2 किलोमेटर पर आर यहाँ पर आप डाउन्स्ट्रीम की स्पीड बताओगे डाउन्स्ट्रीम की 10 प्लस 2 12 किलोमेटर पर आर जो मैंने आपको बताया तो यह है और आप upstream की speed पताऊगे अगर पानी के खिलाफ जाए boat तो 10-2 that is 8 km पर मैं आपको बोल रहा हूँ आपको यह भी आना चाहिए कि अगर आपको downstream की speed पता है upstream की speed पता है तो इन दोनों की speed निकाल ली देखो downstream की speed क्या होती है downstream की speed होती है boat plus water की speed और upstream की speed होती है boat minus water की speed clear है अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूँ अगर मैं downstream और upstream को जोड़ दूँ तो मुझे क्या मिल रहा है तो मुझे मिल रहा है boat plus water plus boat minus water water से water गया तो मुझे मिल रहा है 2b boat की speed का double यानि कि अगर मैं डाउंस्ट्रीम और अप्स्ट्रीम को जोड़ कर हाफ कर दूँ तो मुझे मिल जाएगी बोट की स्पीड अगर मैं डाउंस्ट्रीम और अप्स्ट्रीम को जोड़ कर हाफ कर दूँ तो बोट की स्पीड मिल जाएगी अच्छा ऐसा है से upstream की speed घटा दू downstream minus upstream divided by two अगर मैं यह कर दूँ तो देखो ज़रा क्या मिलेगा boat plus water अब बलोगे जी हाँ minus boat plus water इनके sign बदल जाएंगे अगर मैं घटा रहाँ minus b plus w ठीक जी बी से b गया तो two w by two यानि कि w water की speed यानि कि इसमें से अगर यह घटा कर half कर दू बारा में से आठ गया चार चार कादा दो water की speed है two km पर यानि कि मैं यहां पर कहना क्या चाहरा हूँ मैं यहां पर यह कहना चाहरा हूँ मेरे भाई अपर आग गयी चल पड़ते हैं इसको क्यों मेट है कि downstream की speed है boat की speed plus water की speed upstream की speed है धारा के खिलाफ boat की speed minus water की speed और boat की speed अगर आपने निकाल ली है तो आएगी downstream की speed plus upstream की speed divided by two यानि कि downstream और upstream की speed का sum divided by two अगर आपने पानी की speed निकालने है तो आएगी downstream minus upstream divided by two यानि कि इन दोनों का difference divided by two ये simple सी बात है ये चार formula आपको आने चाहिए एक दो तीन चाहिए इसके अलावा exactly वही understanding से लेगी कि distance is equal to speed into time ये जो average speed है वो क्या होती है total distance upon total time है अगर distance same हो तो speed और time के ratios एक दूसरे के उल्टे होते हैं जो basic understanding है पूरे time and distance की understanding है वो तो in questions में लगेगी ये लगेगी अलग से इन में बस यह चाहिए बग की सब हम पहले कर चुके है clear है ये अपने notes के अंदर लिख लोगे ठीक है तो start कर दू questions questions जो है मैं basic से start करूँगा बहुती आसान questions से start करूँगा और धीरे धीरे अपने level को बढ़ाएंगे बढ़िया level के questions जो topmost question आ सकते हैं वो सारे question करें एक फोड़ा सा लेंदी हो सकता है ये lecture हो सकता है डेट गंटे पौने दो गंटे का हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है मैं लगा हुआ हूँ आपके साथ अब भी लगे रहो चलिए और हो सकता है छोटा भी होए लेक्टर की टेमपो पर डिपेंड करता है कि ट्यून में अपना लेक्टर चलता है तो स्पीड है बंदे की चाहे बंदे की स्पीड हो या बोट की स्पीड हो बात तो सेम है यानि कि हमारा जो अब्जेक्ट है उसकी स्पीड है तीन किलमेटर पर आर कि बोल रहे है कोई जगया है जो 10 किलमेटर अप्स्ट्रीम वो जाए और वापिस आए तो कितना टाइम लगेगा तो देखो भाई 10 किलमेटर एक तो यह जा रहा है अपस्ट्रीम तो अप्स्ट्रीम में क्या होती है? इसकी स्पीड इन दोनों का डिफरंस 3 minus 2 1 किलमेटर पर आर की स्पीड से जाएगा ठीक है और जब 10 किलमेटर वापिस आएगा डाउन स्ट्रीम में आएगा तो 3 प्लस तो 5 किलोमेटर पर हार की स्पीड से आएगा यहां पर लगेंगे मेरे भाई 2 घंटे और यहां पर लगेंगे मेरे भाई 10 घंटे तो टोटल कितना टाइम लग जाएगा जी 12 घंटे का टाइम लग जाएगा क्लियर आंसर क्या हो जाएगा प्रिशन होती आसान क्वेश्चन होती प्यार क्वेश्चन क्लियर है इंपल सी बात है आगे बढ़ू कि बोट ट्रेवल्स 24 कलम्टर अप्र्टरीम इन सिक सार्स अगर चै घंटे में 24 अप्र उप्ष्ट्रीम जा रही है तो एग घंटे में तो उसकी स्पीड कितना ओगी डिस्टेंस अप उन टाइम नए एगःग्ध की स्पीड कितना ओगी चार घंटर आउट प्रूश्ट् चर पांचे बीस, एक गंडे में पांच किलम्टर, in the speed of the boat in still water, तो boat की speed still water में, यानि की boat की speed, ठीक है, तो boat की speed मेंने क्या बता है, अगर आपको boat की speed निकालनी है, तो इन दोनों का sum divided by two, पांच और चार नो, नो बते दो, यानि की 4.5 किलम्टर पर आग, अगर पानी की speed निक ठीक है तो फोरूम ले कैसे यूज़ कर रहे हैं जो मैंने बताए हैं वो समझ में आ गए इन दोनों क्वेश्चन से धीरे धीरे अपने अंडर्स्टेंडिंग को बढ़ाएंगे कि बोक्त रूज़ one kilometre in five minutes along the stream यानि कि धारा के साथ धारा के साथ यानि कि डाउन स्ट्रीम तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड मुझे पता लग जाएगी यहांपर निक tą मतलब होता है कि एक मिनट में कितनी दूर जा रही एक सेकिंड में कितनी दूर जा रही है एक घंटे में कितनी दूर जा रही है यहाँ पर हम किलोमेटर पर आर में निकालेंगे तो एक घंटे में कितनी दूर जा रही है अगर पांच मिनट में एक किलोमेटर चली जा रही है तो साथ मिनट में कितनी दूर चली जाएगी साथ मिनट तो मेरे भाई पांच मिनट का बारा गुना है बारा पंजे साथ तो यहां पर अगर बारा गुना हो रहा है तो एक का बारा गुना बारा किलोमेटर यानि कि एक गंटे के अंदर यह स्ट्रीम की स्पीड कि देख स्समारों में थी कि अप Hybrid की थो कि रहने ? आप पूछेता रहे, स्पीड आप ट्र费ीड क्या होतातिे ? इन दोनों का difference अच्छ हे ? बाइड दो तीन ओप्शन है आसान क्वेश्चन पहले दिरे दिरे आपके बेस बना लू फिर दिमाग लकवाऊंगा आपका यह बताऊं के पर्सन का रो एडिस्टेंस ओफ वन किलोमेटर अप स्ट्रीम इन दस मिनट में कितना जा रहा है एक किलोमेटर तो दस मिनट का कितने किलोमेटर जा पाएगा एक कंटे में यानिक अप स्ट्रीम की स्पीड कितने है एक किलोमेटर तो च्यार मिनट के कितने गुना है 60 मिनट पंद्रा चोके साथ तो च्यार इंटू पंद्रा साथ एक इंटू पंद्रा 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 किलोमेटर पर आर जा पाएगा पंद्रा में से चाह गए नो, नो बटे दो, सड़े चाह आर, that is option D. ठीक, clear? असान question है, समझ में आने चाहिए है. A small aeroplane can travel 320 km per hour in still air. Still air, यानि कि जब हवा ना चल रही हो. The wind is blowing at a constant speed of 40 km per hour, जो हवा है 40 km per hour की speed से चल रही है. Total time for a journey against the wind, तो wind के against गई, जैसे नाव पानी के खिलाफ जाती है, हवाई जाज wind के against गई, यानि कि upstream जा रही है. कितना time लगा? उसने बता दिया time. और speed हमें पता है? हमझी सर, speed पता है upstream की. क्योंकि still air में speed पता है, air की speed पता है, तो 320-40, यानि की 280, तो speed है 280 km per hour, क्यों गई speed, तो time भी मुझे पता है, that is 1355 minute divided by 60, km per hour में बदल लिया हमें, यह r में बदल लिया हमेंने time को, तो speed into time यह क्या आगया? तो distance आगया, तो distance आगया. अब यह बोल रहे हैं, इसी distance को return जरनी में हवा के साथ कितनी जल्दी travel करेगी? अब की बार downstream हा रही है, हवा भी उसको मदद करेगी, तो 320 plus 40, 360, 360 distance upon speed, यह time आजाएगा. इतने गंटे में cover कर लेगी? लेकिन यहाँ पर यह बोल रहे हैं, minutes में, इंटू 60 कर दो फिर यह लो, यह time गंटे में आया था, इंटू 60, खतम बात. पर दें फिर अभी काम, इससे घटे गए हैं. च्यार निम्में, च्यार श्रते, नो से जाएगा 15 पर, 15 साथ एक सो पांच, 105 मिनट लग जाएंगे, option B, option B. यह बताओ. इमैन कन रो एक स्पीड और 4.5 किलामेटर पर आर इन स्टील वोर्टर, ठीक है. इसका मतलब स्पीड का क्या रिश्यो है, तो इसका मतलब स्पीड का क्या रिश्यो होएगा, इससे उल्टा, यानि कि डाउन्स्ट्रीम में जो स्पीड है, वो डबल है. अप्स्ट्रीम में डबल टाइम लग रहा है इसके कंपरिजन में, यानि कि इसके कंपरिजन में डाउन्स्ट्रीम में जो स्पीड हो डबल है, तो इस सीज़ के लिए क्या मुझे लिखने की जुरूरत है इतना सब, नहीं, वहीं से पता कर सकते हो कि डाउन्स्ट्रीम की स् उची है तो वही option में बताई होएगी तो मैं ऐसा option चेक कर लूँ यह boat की speed है वो बोल रहा है कि यह stream की speed पता दो लेकिन मुझे इतना पता है कि downstream की speed double है तो मैं option check कर लूँ पहले यह downstream की speed है upstream की अगर यह वाला उत्तर हुआ तो सड़े च्यार और एक सड़े पांच हो जाएगी downstream की speed और upstream की speed हो जाएगी 3.5 यह तो गलत हो गया डबल होनी ची है अगर अगला option हुआ तो downstream की speed हो जाएगी 4.5 प्लस 1.5 6 upstream की हो जाएगी 4.5 माइनस 1.5 3 का डबल रही downstream की जी सर clear है easy है तर अगर option से ना करना हो वैसे करना हो तो वह भी बता देता हूं तो इसको करने का best way रहेगा component और dividendo वह आप algebra में सीखोगे लेकिन मैं आपको यहाँ पर भी बता देता हूं अगर हमें यह पता है कि a by b is equal to 3 by 2 if अलग से board उतार के बता देता हूं component और dividendo यह है कि if a by b is equal to 3 by 2 for example अगर हमें यह पता है then a plus b upon a minus b is equal to एक बार इन दोनों को जोड़ दो 3 plus तो 5 और 3 minus तो 1 ठीक है और if हमें यह पता है a plus b upon a minus b मान लो वही value मैं उठा ले इस 5 by 1 then a by b भी हम इसी तरिक के से निकाल सकते हूं मैं कहना यह चाह रहा हूं अगर आपको यह पता है तो आप यह निकाल सकते हो कैसे इन दोनों का सम उपर लिख दो दोनों का डिफरेंस निचे लिख दो अगर आपको यह पता है तो आप यह निकाल सकते हो कैसे एक्जेक्ली सेम तरिक के से दोनों का सम उपर लिख दो 5 और 1 छे होती easy है यह चीज़ एलजेबरा में मैं आपको बताऊंगा दोनों का डिफरेंस निचे लिख दो पांच और 1 चार तो दो ती एच है दो दुनी चार यहाँ पर exact values नहीं आती रेश्यो आते हैं देखो यह 3 by 2 था ना यह 3 by 2 था ना बस यहीं मामला है तो इसको करने का बेस्ट त्रिक करेगा component और डिविडेंड और ऐसे उसने यह बताइए कि downstream की जो speed है वो double है ठीक है तो उस बोट की speed कितनी है 4.5 तो downstream की speed क्या होगी 4.5 प्लस W अब stream की speed क्या होगी 4.5 माइनस W और downstream की speed क्या है ट्विस्ट अब लिखने को ऐसे भी लिख सक लिखते थे कि downstream की speed क्या है 4.5 प्लस W upstream की speed क्या है 4.5 माइनस W और downstream की speed double है बिल्कुल basic trick होगे upstream की speed water की speed में ने w मान ली upstream की downstream की downstream की upstream की speed के comparison में double है downstream की तो इसको solve कर लो w की value आ जाएगी तरह आप ऐसे क्यों बता रहे हो यह मेरे को easy लगता है बस और किसी वेसी तो यह a plus b a minus b है अगले step में मुझे पता लग जाएगा a by b 2 और एक 3 2 minus 1 1 तो 3 से इसको काटतूंगा 1.5 ज्यादा calculation करनी नहीं पढ़ती है w की value 1.5 तो फिर यहाँ से भी निकालोगे तो एक ही बात clear है जी ठीक है easy है question exactly last question जैसा यह a boat goes six kilometer per hour in still water boat की speed इतनी है but it takes thrice as much time in going the same distance against the current current के against जा रहे हैं तो तीन गुना टाइम लग रहे हैं तो इसका मतलब current के साथ जा रहे हैं तो current के साथ जाने की speed तीन गुना है downstream की speed तीन गुना है तो option check करूँगा कौन सा option downstream की speed तीन गुना दे रहे हैं पहला option check करूँगा 6 और 4 10, 6 में से 4 गए 2 downstream upstream तीन गुना है नहीं अगला option 6 और 5 11 downstream 6 में से 5 गया एक नहीं अगला option 6 और 3 9, 6 में से 3 गए 3 तीन गुना है जी हाँ डिस option यह equation actual में exam में कैसे करने हैं options है अदरवाइस आप कैसे कर सकते हो जैसे मैंने last question को बताया ठीक है clear है यह बताओ एब बोट गोस 12 किलमेटर downstream and comes back to the starting point in 3 hours एब बोट जो है वो 12 किलमेटर downstream जाती है और फिर वापीस 12 किलमेटर आ जाती है तीन गंटे उसको टोटल लगते है if the speed of the current is 3 किलमेटर पर आर अगर current की speed 3 किलमेटर पर आर है तो बोट की speed बताओ तो सबसे पहली चीज़ जो आपके दिमाग में strike होईगी कि क्यों न मैं option check कर लूँ इस condition को satisfy कर रहे है कि नहीं options तो सबसे पहले मैं कौन सा option check करूँगा मैं ऐसे option check करने कोशिस करूँगा तकि 12 divide हो जाए जो हमारा distance है वो downstream से भी upstream से भी divide हो जाए ज़रूरी नहीं है वैसे option answer होएंगे लेकिन कोशिस तो वो रहेगी तो अगर मैं first option को check करूँगा तो downstream की speed बनेगी 12 और 3 पंधरा upstream की बनेगी 12 में से 3 गए 9 15 और 9 किसी से भी divide नहीं हो रहा तो for the time being मैं इसको check नहीं करूँगा य आई है नो और 3 12 upstream की speed downstream की speed 12 है 12 km 12 की speed से total मुझे देखना है तीन गंटे लगेंगे की नहीं और upstream 12 km 9 में से 3 गए 6 तो यहाँ पर 2 गंटे लगे यहाँ पर एक गंटा लगा total 3 गंटे लगे इसने तो condition satisfy करवा दी तो यही है जी clear ठीक है easy number one method number two method देखते हैं कौन-कौन से तरीके से इसको कर सकते हैं तो number two conventional method भाई आप माल लो की bot इसने क्या बोट की speed कितने हैं बोट की speed बी माल लो ठीक है तो हुआ क्या तो 12 km का distance हो है हम गए है b plus 3 की speed से और i है b minus 3 की speed से ठीक है जी इस speed से आप गए हो इस speed से आप आए हो same distance अलग-लग speed से travel किया है तो average speed निकाल सकते हो जी हाँ 2a b over a plus b अभी निकालो average speed 2a into b तो a into b यानि की a plus b a minus b क्या हो जाएगा a square minus b square यानि की a square minus b square 2a b upon a plus b this plus this क्या होएगा 3 से 3 कट गया निचा आएगा 2b तो यह आगी average speed पूरी जरने की तो speed into time distance होता है तो पूरी जरने का time कितना है यह बोल रहे तीन गंटे लगे पूरी जरने में ठीक है तो पूरी जरने का distance कितना है 12 km मतलिक देना 12 km distance एक तरफ का है तो जाने और आने का कितना होगा है 120 km ऐसे अबरे speed से या फिर बिल्कुल basic trick का बात सेम ही है बिल्कुल basic trick का कि 12 km हम गए बी प्लस 3 की speed से 12 km हम गए क्योंकि कभी कभी क्या होएगा वो distance को बदल देगा downstream 12 km गया upstream 10 km गया पदल सकता है तो 12 km हम गए बी माइनस 3 की speed से तो टोटर टाइम लगा जी तीन गन पर इससे कर लो exactly same equation बनेगी इसको आप solve कर सकते हो जी हाँ b की value आ जाए clear है मैं उपर वाली को solve करके बता देता हूँ कि दो से दो cancel out हो जाएगा तीन आठे चो बीस यह वह यह उपर भेज़ देता हूँ आठ भी तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा यह हो जाएगा बी स्क्वेर माइनस 8 भी माइनस 9 इस इकल टू जाएगा तो दो ऐसे नमबर देखने है जिनका सम तो माइनस 9 हो जानिक यह एक नेगटिव होएगा और सम क्या होएगा प्लस 8 क्योंकि साइन चेंज होता है तो 9 एक कम नो और आप ऐसे देखा करो कि सम पोजिटिव है तो बड़े वाले को पोजिटिव रखो सम जैसा होगा बड़े वाले वैसे ही रखना पड़ेगा तो 9 एंड माइनस 1 यहाँ पर बी की वैल्यू क्या हो जाएगी बी की वैल्यू हो जाएगी 9 विकोज बोट की स्पीड जो हो नेगटिव नहीं हो सकती 9 तो एट्स उप्शन सी ठीक है क्लियर है किसी और तरीके से देखें इसको कर शकते हैं कि नहीं कि इसने टोटल टाइम बताया है तो पीड मुझे पता नहीं है रेश्यों वाले से नहीं होएगा यही है इसको करने के तरीक है ठीक है यह बताओ इसको सबसे पहला तरीक का ओप्शन सी यूज कर लो यह बोल रहा है कि बंदे की स्पीड है 6 किलमेटर पानी की स्पीड है 2 किलमेटर तो आपको डाउन श्रीम की स्पीड मिल जाएगी 8 अप्श्रीम की स्पीड मिल जाएगी 4 ठीक है अच्छा तो इसको तो बहुत ही जादा तरीक के से कर सकते हैं मैं लिक लूँ मैं भूलना चाहूं सबसे पहले हो गया options दूसरा हो गया क्या बोलते हैं उसको variation पहले ही नहीं दो से बता देता हूं आपको तो option चेक करेंगे डाउंश्रीम की स्पीड कितनी है डाउंश्रीम की स्पीड है 8 और अप्श्रीम की स्पीड है मेरे भाई 4 6 और 2 8 6 में से दो गए 4 दोना स्पीड आगी अब कौन से option में हमें 3 गंटे का फरक मिल रहा है तो मैं 8 और 4 से divisible option पहले चेक करूँगा अगर मिरा दिमाग ठिकाने पर होगा तो पहले मैं 24 चेक करूँगा यहां से लग रहे हैं 8 तीए 24 तीन गंटे 4 छिक चोबिस 6 गंटे तो 6 और 3 में 3 का फरक होता है यह रहां से पहला त्रिका दूसरा त्रिका इसने exactly same distance को exactly same distance एक बार यह गया है जी 8 की speed से और एक बार यह आया है 4 की speed से तो distance same है तो speed का क्या ratio है एक बार speed 8 है एक बार 4 है तो 2 is to 1 तो time का ratio क्या होगा 1 is to 2 downstream में speed 8 है upstream में speed 4 है तो speed का यह ratio तो time का ratio 1 is to 2 तो ratio के बीच में फरक कितना है times में ratio में फरक कितना है एक को बंदा बोल रहा है जी 3 गंटे का फरक तो 3 है कम 3, 3 दो नीच है इसको downstream में 3 गंटे लगते है 8 की speed से 8 ती है 24 अब stream में 6 गंटे लगते है 4 की speed से 624 distance is 24 लिए रहे है variation से यह इनवर्सली वेरी करती है speed रोटाइं इस लिए ऐसे क्राइब और किसी तरीक के से इसको कर शकते है 3 गंटे more बोल रहा है speed distance एक और तरीक के से कर शकते है average speed से तो नहीं कर पाएंगे 3 गंटे more बोल रहा है एक और तरीक के से कर शकते हैं मैंने आपको एक चीज़ बताया थी कि जब same distance को same distance को एक बार S1 speed से travel किया जाए एक बार S2 speed से travel किया जाए ज्यानि कि average को छोटो ऐसे नहीं बताते है मैंने आपको यह बताया था speed और time के अंदर plus minus वाला concept बताया था कोई अगर अपनी speed को 5 km पर आर बढ़ा ले और उसका time जो एक गंटे कम हो जाए तो मैंने आपको एक formula बताया था distance is equal to speed into time speed की जगा हम लिख रहे थे S1 S2 upon delta S into delta T ज्यान है यह वाला concept किया था उसी concept को यहाँ पर लगा सकते हैं सर कैसे देखो exactly same distance है एक बार 8 की speed से हुआ exactly same distance एक बार 4 की speed से हुआ आप बोलोगे जी है अलग-लग speed से ओ रहा है और time का फरक बता रखा है speed का फरक भी है speed का फरक हमें पता है यह है time का फरक बता रखा है इसी formula के अंदर रखो यह same formula कहीं जगा पर काम आएगा distance is equal to एक बार exactly same distance के लिए speed है 8 अगली बार है जी 4 तो नीचे होता है delta S यानिकि दोनों speed के बीच का gap यानिक आठ रखों के बीच में क्या change आया time के भीच में क्या चेंज आया time के भीच में बहुत 3 गंटे को एक बार downstream जारी एक बार upstream जारी तो 3 गंटे का फरक रखार रहा speed के बीच में च्यार कंटे का फरक है तो यह आज आएगा देखो आठती है 24, 24 किलमट्रे डिस्टंस, समझाया कि नहीं है, तो यहाँ पर अच्छे से इन questions को करेंगे, because यह नहीं है कि भाई, मैं आपको तरीक के रटवा दूँँगा, आपको समझाऊंगा, questions जैसे ही दिखे गया, exam में आपका दिमाग चलना स्टार्ट होएगा, तो जो तरीका आपको सबसे पहले strike होएगा, because हम practice ही उन questions की करेंगे, जो हमारे exam में आ रहे हैं, वही question आपको करवा रहा हूँ, तो जो तरीका सबसे पहले strike होएगा, उसी से कर दो, वही best होएगा, तो वही best क्यों होएगा, आप जितनी बार इन PDF को repeat करोगे, वो उतने ही ज्यादा questions में आपका दिरिका बेस्ट होएगा, तो यह लगा लो आप, आध्य टाइम में कर देगा exam को, अध्य टाइम में करतेगा, math के exam को, जितने भी question है न, उससे अध्य टाइम, 30 second average निकलेगा, क्योंकि कई question तो होते ही 10 second के हैं, और अगर आप best best time देखोगे, तो 30 second के average निकलेगा, तो ऐसा exam में perform नहीं होता है, क्योंकि हम pressure में होते हैं, तो जितनी ज्यादा practice करोगे, जितनी ज्यादा repetition करोगे इन PDF की, उतने ही maximum questions के short test way वहाँ पर strike होएगा, अपने आप strike होएगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर practice करनी है, बार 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 बार, जिक, जिलोजी, a man can row at 5 km per hour in still water, if the velocity of the current is 1 km per hour, दोनों की speed पता है, and it takes him 1 hour to row to a place and come back, how far is the place, बहुती simple होगा है तो, कि भाई यह, कई तरिकों से इसकों हम करश रखते हैं, काम काम के एक दो तरिक के बता दूँ, यह बंदा, 5 km बंदे की speed है, 1 km पानी की speed है, तो एक बार तो यह जाएगा 6 की speed से, 5 और एक 6, और 5 में से एक गए 4, यह एक तरफ जाएगा 4 की speed से, एक तरफ downstream जाएगा, एक तरफ upstream जाएगा, तो same distance को अलग-लग speed से travel कर रहा है, तो best तरिका यहाँ पर क्या होएगा, average speed पूरी जरनी की आ जाएगी, वो होएगी 2AB upon A plus B, पूरी जरनी की average speed, पूरी जरनी का time उसने दे रखा, इसलिए मैं यह तरिका कर रहा हूँ, वो बोल रहा है, जा कर आने में एक गंटा लग रहा है, इसलिए मैं यह कर रहा हूँ, otherwise आप इसमें options यूज कर सकते हैं, basic method से जा सकते हैं, variation वाले से जा सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं, तो पूरी जरनी की speed, पूरी जरनी का time is equal to पूरी जरनी का distance, distance, लेकिन हमें एक तरफ का देखना है, how far is the place, because यह यह बोल रहा है, कि एक बंदा एक प्लेस पर गया, और उस प्लेस से वापिस आया, तो यह बोल रहा है, how far is the place, वो प्लेस यहां से कितनी दूर है, एक तरफ का distance, उसने जरनी दो तरफ की की है, तो मैं इसको half भी कर दूँगा, that's it, और कुछ करना ही नहीं है, दो से दो गया, छे चोके 24 वटे 10, यहने की 2.4 किलामेटर, ठीक है, एक आदे और तरफ के बता दूँ आपको, आप ऐसे भी कर सकते थे, कि भीया, distance अगर D है, तो D किलामेटर उसने 6 की स्पीड से किया, D किलामेटर उसने 4 की स्पीड से किया, ओवरोल एक घंटा लगा, आप D की वैल्यू निकाल लो, कर सकते हो कि नहीं, आप option यूज कर सकते हो, एक तरफ 6 की स्पीड से जा रहा है, एक तरफ 4 की स्पीड से जा रहा है, तो ऐसा option यूज करेंगे, चूज करेंगे, सबसे पहले चेक करेंगे, जो 6 और 4 दोनों से divisible हो, इसको चेक नहीं करूँगा, इसको चेक नहीं करूँगा, इसको चेक करूँगा, और जो भी मैं तरीक्वे समझा रहा हूं वो समझ में आ रहे हैं आपके दिमाग के अंदर बेसिक्स हो हैं वही मैं स्ट्रोंग करते आ रहा हूं वो तक अरे कंसेट में क्लियर है आगे बढ़ें और एक और तरीक्वे से कर सकते हैं इसलिए वाले क्वेशन को घेखेक्ली सेम डिस्टेंस ट्रायविल कर रहा है एक बड़ च्ह the शा की स्पीड से एक बर 4 Πिड से थरिक्लिऽ का रीश्यो तायम का रेशयो होगा थो जो ट्री अच्टांट असने बता दिया यहां पर उसको लगी थी 24 मिनट, पांस का बारा गुना है ना, बारा दूनी 24, यहां पर उसको लगी थी 36 मिनट, तो देख लो distance कितना है, speed into time, time minutes में है, तो गंटे में बदल रहा हूं, 2.4, ठीक है, यह नहीं कि यह सारे तरी कमेनर रट लिये हैं, ऐसे possible नहीं है, question को देखक अगर आपको strike होने start हो जाएंगे, ठीक है, clear है, यह बताओ, a man goes downstream with a boat to some destination and returns upstream to the original place, एक बंदा, एक boat पर यहां से जाता है, और वो आप इस उसी जगह पर आ जाता है, यानि कि same distance को उसने अलग-अलग speed से या है, in 5 आर, 5 गंटे में काम करेंगे, if the speed of the boat in still water, still water में boat की speed है 10 है, और पानी की speed है 4, the distance, तो इस place का distance कितना है, तो simple सी बात है, देखो, जब नीचे जाएगा, तो कितनी speed से जाएगा, 10 और 4, 14, downstream की speed कितनी है, 14, upstream की speed कितनी है, 10 में 4, गएचे, ऐसे option को चेक कर लो न, जो 14 और 6 से divisible है, सबसे last वाला चेक करूँगा, 14 तीए 40, 14 की speed से जाएगा, तो 3 गंटे लगेंगे, 6 से अगर चेक करूँगा, 6, 7, 24, 7 गंटे लगेंगे, तो 3 और 7, 10 गंटे लगेंगे, तो इसको तो मैं चेक नहीं करूँगा, बहुत ज़्यादा गंटे लगेंगे यहाँ यहाँ पर तो, यानि कि इससे छोटा distance चेक करूँगा, तो मैं 21 को चेक करूँगा, वहाँ पर 10 गंटे लगेंगे न, इसस यूर अंसर, कई बार क्या होता यह नहीं कि exactly 14 और 6 से divisible ही अंसर होगा, उसको हम पहले चेक करेंगे, यह मैं बोल रहाता है न, होने को तो बाकी भी हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते हैं, फिका जी, ओके तो हमने option से चेक कर लिया, और हम इसको कैसे कर सकते हैं, एक जो डिस्टन्स है, उसने, एक बार 14 की स्पीड से गया, और वापिस आया वो 6 की स्पीड से, तो एवरेज स्पीड निकाल दू, 2AB, upon a plus b, पूरी जर्नी की average speed आ गई, पूरी जर्नी का time क्या है ये, तो ये पूरी जर्नी का distance आ गया, मुझे सिरफ एक तरफ का निकालना है, तो divided by 2, क्योंकि ये जो distance आ गया, ये जाने का और आने का दोना तरफ का, that's it, पहत्म कहाने, पांच, तो के 20, दो से ये जाएगा, साथ पर ये तीन पर शाथ ये, ठीक है, करने को इस question को और तरिक कैसे भी करा सकता हूं, last question करवाया था वैसे, बड़ जरूरी निया, समझ गया ना, आप, ये बताओ, के motor boat can travel at 10 km per hour in still water, it traveled 91 km downstream in a river, and then returned to the same place, altogether taking 20 hours, तो पूरी जरूरी में 20 गंटे लगे, 10 km इसकी speed है, distance इन्होंने बता दिया है, फिक, पूरी जरूरी का time इसने बता दिया, ठीक है जी, find the rate of the flow of the river, तो सबसे पहला option की, मैं option use कर लूँ, option use कर लूँ, तो total distance कितना है, total distance है 91 km, तो distance अगर 91 km है, आपको कुछ strike हो रहा है, boat की speed दस है, boat की speed दस है, अब मैं option use कर रहा हूँ, option के अंदर given है, पानी की speed, तो downstream की speed क्या होगी, boat plus पानी, upstream की speed क्या होगी, boat minus पानी, तो जो downstream की और upstream की speed है, यह actual question है, CGL, tier 2 का, तो जो downstream और upstream की speed है, वो distance को divide करेंगी, तभी तो यह value आएगी, integers में, तो पहले उसको check करेंगे, तो क्या मानूँ speed, देखो, तीन अगर मैं मानूँगा, तो 10 और 3, 13, तो 13 सते ही क्याणवे, divide हो रहा है, तो मैं पहले इस option को check कर रहा हूँ, क्याणवे किलोमेटर, 10 पानी की speed, 10 है boat की speed, 3 है पानी की speed, 10 और 3, 13 की speed से जाएगा downstream में, और 10 में से 3 गए 7, 7 की speed से जाएगा, 13 सते ही क्याणवे, 7 से जाएगा 13 पर, क्या भी इस गंटे लग रहे हैं, जी सर, यही answer है, मैंने manipulate नहीं किया है, options को, questions को, actual पूछा गया question, इसे कर सकते हैं कि नहीं, अगर ये तीन बाद में होता, तो भी इसी को check करते हैं, अगर पहले 2 होता, तो मैं देखता है, 10 और 12 और 8, इक्याणवे को divide करने के आसपास भी नहीं है, मैं नहीं करता check, 200 और 5, 15 और 5, इक्याणवे को divide करने के आसपास भी नहीं है, हो सकता है, 5 उत्तर हो, इस तरिक्के से वो time set कर दे, उसको check नहीं करते, वो easily check नहीं होता, option जब हम check करते हैं, तो उस option को पहले check करते हैं, जो जल्दी check हो जाए, जल्दी eliminate हो जाए, सही उत्तर को check नहीं करते, सही को check क्यों करोगे, सही का पता है तो पहले ही मार दोगे, जो जल्दी eliminate हो जाए, ठीक है जी, क्लियर है विरादर अब आगे इसको और कैसे किस तरीके से करें एक यानवे किलम्टर जा रहा है आ रहा है तो मैं ये मान लेता हूँ एक तो बिल्कुल बेसिक तरीके से कर सकते हो देखो बोट की स्पीड मैंने माली स्पीड X 10+, X की स्पीड से जाएगा और 10-X की स्पीड से आयगा ये clear है Tribal टो बेसिक तरीके से कर सकते हो यानहें बटे 10+, X ये टाइम लगा उसको downstream में इक यानह में बटे 10-X n में टोटील 20 गंते ऐसे कर सकते हो हूँ कि क्यान में दोन्हों में से उठके निच्छे जाएगा ये क्रोस मल्टिप्लाई होएंगे या फिर अपना वहीं मामला है इस तरीके से बेसिक से मत करना इस्टम आपको सिखा रहा हूं अव्रेज़ स्पीड वालाकन से अपलता हे गया आलग स्पीड से आया आलग स्पीड से से मामला इस्टेंस तो अव्रेज़ स्पीड क्या हो जाएगी टू ए भी यहनुकल नघ्टो इन्टु इस into this a plus b a minus b a square minus b square upon a plus b this plus this क्या आवेगा b is यह average speed पूरी जर्नी की पूरी जर्नी का time क्या है पूरी जर्नी का distance speed into time अब कई बच्चे या आपरी क्याणवे लिख देंगा मैं पूरी जर्नी का पूछ रहा हूँ पूरी जर्नी यानि की गया और आया ठीक यह cross all अब सो में से क्या गटाओं की क्या आणवा आया आप बोलोगे सर 9 गटा दो x square की value 9 है यानि क्या एक्स की value 3 है that's it कटम कहानी ठीक है कोई भी question करने के बाद कभी कभी क्या हुता आपका सोचने का दिल करता है लेकिन मैं बटन दबा देता हूं आगे चला जाए को तो क्या करा करो पोज क्या करो वीडियो को कभी कभी sinking करने का दिल करता है कि information यह जो है इसको एक बार स यह सोचा करो वीडियो को पोज करके सोचा करो एक यह question बताओ कि कि motor boat hood speed is 15 km per hour in still water goes 30 km downstream and comes back in four and half hour 30 km downstream जा रही है और चार और आदे चार गंटे में आते है तो पूरी जर्नी का time बता दिया हांजी पूरी जर्नी का distance बता दिया उस boat की speed 15 km है पानी की speed पूछ रहे है तो एक तो है कि मैं option check कर लूँ 15 km boat की speed है पानी की speed ऐसी माल लूँ 30 km को divide कर पाए divide ना कर पाए तो कम से कम ऐसे तो ना होना देखो कभी कभी क्या होता है कुछ option ऐसे होंगे कि अब पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा जैसे मैंने आपको option check किया था 3 by 2 7 by 2 ऐसे आया था ऐसे भी नहीं होना चाहिए कि 30 बते से 37 कभी कभी ऐसे होता है कि इतना गंदा है ऐसे option को check नहीं करेंगे at least point में हो तो ऐसे तो हो 30 बते 35 कुछ तो कट रहा हो समझे हो समझे हो तो distance है 30 मैं पहले option को अगर check करूँ तो speed है 4.5 और इसकी motor की बोट की speed है 15 km पर और पानी की speed है 15 और 19.5 मैं क्यों check करूँगा नहीं मैं check ही नहीं करूँगा भाई 15 और 21 नहीं यह मैं नहीं check करूँगा 30 पर 21 अभी नहीं करूँगा at least बढ़िया 15 में से 7 गए 8 या 15 और 22 यह भी नहीं 15 और 5 बीस यह at least फिर भी देखो 0 है downstream की speed बीस और 15 में 5 के 10 अगर completely डिवाइड नहीं हो रहा है तो भी आपको choose करना आना चाहिए कि better कौन सा है यह नहीं फिर भी तोड़ा calculate युशा है यह तो हो गया option check करने वाला अब दूसरा same distance को अगर मैं पानी की speed x माल लूँ तो एक बार यह जा रहा है 15 प्लस x की speed से cover कर रहा है और एक बार 15 माइनस x की speed से cover कर रहा है average speed क्या हो जाएगी 2a into b जाने की 125 माइनस x square upon a plus b यानि की 30 यह पूरी जर्नी की average speed है पूरी जर्नी का time है 9 by 2 hours तो पूरी जर्नी का distance क्या हो जाएगा 30 into 2 30 किलोम्टर जाकर वापिस आया बस इसको कर लो solve तो दो हो गया इस एक तीन से मैंने इसको 10 पर काट दिया एक तीन से इसको 10 पर काट दिया अगर यह उपर जाएगा 10 और 20 तो उपर हो जाएगा जी 200 तो 220 में से क्या गटाऊं कि 200 आ जाए तो आप भोलोगे 25 गटा दो x square की value 25 है यानि की x की value 5 है तो this is your answer ठीक है ठीक है जी पूर्डिया कर जाती है एक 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 वे में रह की a man can row 30 km downstream and return in a total of 8 hours 30 km downstream जाकर वापिस आ सकता है 8 गंटे में if the speed of the boat in still water is 4 times the speed of the current still water में यानि की boat की जो speed है और यह क्या बोल रहा है current की speed है the speed of the boat in still water is 4 times the speed of current अगर current की speed एक unit है तो boat की speed 4 unit है अगर यह एक एक है तो यह चार है downstream की speed क्या हो जाएगी च्यार प्रस एक 5x एकस लेना जरूरी नहीं है अगर जुरूत पड़ी तो हम यूज कर लेंगे upstream की speed क्या हो जाएगी boat की speed minus current की speed या फिर water की speed प्रण्ट यानि की पानी 3x ठीक है जी downstream और upstream की speed पता लग गई ठीक है तो इसको दो तरिके से बता देता हूँ पहले तो average speed वाले से बता देता हूँ देखो यह बंदा गया तो है 5x की speed से वापिस आया है 3x की speed से आप बोलोगे जी हाँ तो पूरी जरुनी की average speed क्या होगी क्योंकि इसने पूरी जर a b upon a plus b पूरी जरुनी की average speed टाइम कितना है पूरी जरुनी का सराथ गंटे पूरी जरुनी का distance तर 30 इंटू दो क्यों क्योंकि 30 एक तरफ का है 30 गया और वापिस आया clear भी निकाल दो एक्स एक्स आर्ट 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 पांस ते पंदरा दुनी तीस यह है पुरा तीस एक्स की value है जी तो x is equal to 2 क्या पूछा है than the speed of the current तो current की speed क्या है x यानिकी 2 answer is option b clear कोई भी प्रेशा निसके अंदर नहीं जरुआ इसको कैसे कर सकते हैं देखो एक बार वह सेम डिस्टेंस वो नीचे गया है एक बार सेम डिस्टेंस उपर आया है तो एक बार downstream की speed से गया एक बार upstream की speed से गया तो speed का ratio क्या है 5 इस्टो 3 यह तो ratio ही पता है हमें 5 x 3 x ratio है 5 इस्टो 3 तो time का ratio होएगा time का ratio होएगा 3 इस्टो 5 इस्टन सेम है downstream में 3 unit time लिया था upstream में 5 unit यह बोल रहे है कि actual में total 8 गंटे लिए तो यहाँ पर ratio में 5 और 3 8 है actual में भी 8 है यानि कि actual time मिल गया भाई तीन गंटे और 5 गंटे तीन गंटे लगे थे उसको downstream जाने में तो 30 किलम्टे जाने में 3 गंटे लगे यानि कि down stream की speed है 10 km और 5 गंटे लगे यानि आप stream की speed है 6 किलम्टे पर और boat की speed पूची होती तो दोनों का sum divided by two लेकिन पानी की speed पूची है दोनों का difference divided by two, 10 – 7 2 तो अंसर भी एक लिर अगर आपको भले यह चीजे श्ट्राइक ना हो रही हो मैं बता रहा हूं तो समझ में आ रही है कि नहीं अगली बार स्ट्राइक हो जाएंगी टैंस मतलो ठीक है हमझ मैं आनी चीजे अच्छे से यह चीजे पहले यूज कर चुका हूं अच्छे से हम कर चुके हैं ठीक है मैं सिरफ बोट एंड स्ट्रीम वाले कंसेट्स से इन क्वेशन को नहीं कराना चाह रहा ठीक है ठीक है डिस्टन्स इस इकल टू स्पीड इंटू टाइम यह तो चाहे बोट चले रेल चले हावाई जाट चले यह सब लिए टू है अगर डिस्टन्स कॉंस्टेंट हो तो स्पीड टाइम एक दूसरे के इनवर्शली प्रोपर्श्टनल होते है यह सब लिए टू है गाय चले गधा चले घोडा चले आदमी चले रेल चले यह सारी स्पीड है वो अबस्ट्रीम से 150 परसेंट जादा है तो अबस्ट्रीम की स्पीड मैंने माल लिए 2x तो डांस्ट्रीम की स्पीड कितनी होईगी इसका 150% होता है 3 लेकिन वो 3 नहीं है उससे 3 ज्यादा है यानि कि 5 है 5x है ठीक कजिए ओके इस टाइम टेकन बाई बोट फोर going 80 km downstream and 50 km upstream ये बोल रहा है 80 km downstream गया तो मैंने बताया था हमेशे average speed से नहीं कर सकते कि distance बदल देता है अब होती चतुर बंदा है cunning है अपना examiner 80 km वो कितनी speed से गया तर 80 km गया वो 5x की speed से 5x speed है न जी downstream गया और 50 km upstream गया तो कितनी speed से गया 2x speed से गया ठीक है और total कितना time लगा देको 80 km इतनी speed से distance by speed time distance by speed time total time है sir 8 by 8.2 है न 8.2 है ठीक है इसको मैं इसे कर लूँ ठीक आफ देख थे 5 से जाएगा 16 पर 2 से जाएगा नीचे तो x रह गया तो 25 और 16 45 बटे x इक्तालिस दूनी दो बंजे x की वेल्यू 5 है क्या पूछ रहा है और इस ता speed of the boat downstream downstream की speed पूछ रहा है यानि कि 5x की x की वेल्यू 5 है तो 25 25 25 इसने answer that is option ठीक है अपने exam में पूछा गया question है ठीक है कि बोट कवर 12 km upstream in 18 km downstream in 3 hours ठीक है अब यह भी बड़े मज़ेदार question है और मेरे बताने से पहले खुद करने को जाए आपको best way से बताओंगा आइट से लिए अमरे करना है तर्मी में मर के बताओंगा बड़े बताओंगा तो 12 km upstream देखो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर हमें अपने पास दो option है हम option भी use कर सकते हैं तिकडम बढ़ा कर option नहीं option नहीं sorry तिकडम भी बढ़ा सकते हैं जुगाड़ यहां पर हमें linear equation से solve करना होते हैं कैसे हम बताता हूं बहुत easy है दूसरे step के अंदर कुछ चीज़े मिलने स्टार्ट होते हैं आपने सिरफ इस चीज़ को लिखना है और तो कहीं बताता हूंगा बारा किलोमेटर इस बारा किलोमेटर डाउंश्ट्रीम इन 6 आर्शन 6.5 आर्शन 6 आर्शन 30 मिनट यह 6.5 लिख लेते हैं 11 आपटे 2 लिख लेते हैं जो भी आपने लिख लेते हैं अब मेरी बात को ध्यान से सुनो आपने u और d की value नहीं निकालनी कई बार बच्चे क्या करते हैं यहां पर u और d की value निकाल दे लिखते हैं नहीं statement को समझो 12 किलम्टर upstream जाने में जो time लगता है वो लिखा है मैंने यहां पर 12 किलम्टर upstream और 18 किलम्टर downstream में दोनो time मिलाकर 3 गंटे बनते हैं 37 किलम्टर upstream और 24 किलम्टर downstream जाती है तो 6 गंटे 30 मिनट लगते हैं कैसे solve करना है बताता हूं अब यह करो जैसे हम linear equation में solve करते हैं ऐसे क्या करते हैं उपर 3 गुना कर रहे होते हैं नीचे 2 गुना कर रहे हैं चाहिए 3 दू नीचे 2 ती अचे x से x कर जाए यहां पर exactly same काम करेंगे ठीक है किसी भी एक को काट दो जो easily कट रहा है यहां पर मैं उपर वाले को 3 गुना कर रहा हूं सर क्यों कर रहे हो 3 गुना मेरी मर्जी रोक सकते हो तुम इसको मैं 3 गुना कर रहा हूं ताकि 12 ती है 36 यू और 36 यू बन जाए ताकि 3 गुना करके नीचे वाले को काट तो यू खतम हो जाए ठीक क्लियर है तो यू तो खतम ही हो गया 36 गया तो 18 ती है 24 चोवन में से 24 गये 30 किलम्टर डाउंस्ट्रीम तीन ती है 9 गंटे में से इसको घटाओगे तो 6.5 है याने की 6.5 को अगर में घटाओगा तो 2.5 आर्ष तो यहाँ पर कई बार बंदे D की वैल्यू निकाल रहे होते हैं ऐसे 2.5 by 30 यह गलती मत करना मुझे क्या निकालनी है एक बात किताओ अगर मुझे डाउंस्ट्रीम की स्पीड मिल जाए अप्स्ट्रीम की स्पीड मिल जाए तो क्या कोई मुझे रोक पाएगा एक्वेशन को करने में डाउंस्ट्रीम और अप्स्ट्रीम की स्पीड मिल जाए तो बोट और पानी सब की स्पीड आ जाती है तो डाउंस्ट्रीम की स्पीड क्या होते है स्पीड होती है कि एक गंटे में कितना गया एक मिनट में कितना गया तो आपने क्या देखना है कि डाई गंटे में 30 किलम्टर डाउंस्ट्रीम जा रहे तो एक गंटे में कितना जाएगा तो 30 बटे में डाई एक गंटे में कितना जाएगा इससे डिवाइड करना है डाई या में एक गणटा लग अब इसको यहाँ पर put कर दो यहाँ पर कहीं पर भी put कर दो जहाँ पर आपका दिल करें तो बारा क्लोंटर डांются्रीम जाने में एक गणटा लग रहा है तो 24 क्लोंटर डांं स्ट्रीम जाने में दो घंटे लगे होंगे लेकिन टोटल कितने गंटे लगे स्वाड़े 6 स्वाड़े 6 में से 2 गए यहां पर बचे गे स्वाड़े च्यार, याने कि 36 km आप श्ट्रीम जाने में 4.5 आरष लगे तो एक किलॉम्टर तो स्वाड़े 4 गंटे में 37 km आप श्रीम चला गया तो एक गंटे में कितनी दूर गया, एक गंटे में कितनी दूर गया, एक गंटे में कितनी दूर जाए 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 गया, एक गंटे में तो यह अप्स्ट्रीम की स्पीड है, स्ट्रीम की स्पीड पानी की स्पीड पूछ रहा है तो दोनों का डिफरेंस बाइटू बारा में से याड़ गए चार अपटे दो अगर आपको यह कैलकुलेटिव लगा तो इसको मैं बहंकर आसान कर दूँगा आपके लिए टेंस्न मतलों एक दो व्यक्वेशन करते हैं आपको काफी असान लगेगा यह ठीक है और उसके बाद एक बड़िया कैलकुलेटिव क्या होता है इनमें कैलकुलेटिव क्या है और ये क्योशन बताव उसी तरीके से, ये बोट गोष 24 km upstream, 24 km upstream, and 28 km downstream, जाने में उसको लग रहा है 6 गंटे, it goes 30 km upstream and 21 km downstream in 6 hours and 30 minutes, 6 hours and 30 minutes, इसको 6.5 लिकलो, 11 by 2 लिकलो, कैसे भी लिकलो आपकी मर्ची है, the speed of the stream is equal to what, जैसे मैंने आपको बताए, इसको वैसे करना ही कोशिस करो, देखो भाई, इसके साथ आप कुछ भी कर शकते हो, यहाँ पर आप ये भी कर शकते हो, जैसे ये क्या है, ये है 7 into 3, ये है 7 into 4, जैसे 7 into 4 है, इसको मैं 3 times कर दूँ, और इसको मैं 4 times कर दूँ, ऐसे मैं कर शकता हूँ कि नहीं बताओ, 21 के चुराशी हो जाएगा, 28 तिये चुराशी हो जाएगा, ये दोनों कट जाएंगे, यहाँ से solve हो जाएगा कि नहीं, मैं solve करके नहीं दिखा रहा हूँ, जैसे आपको methods बता रहा हूँ, exactly उसी तरिके से चीज़े आ जाएंगी, जैसे last question में, या फिर, आप क्या कर सकते हो, क्या क्या कर सकते हो वही, कभी-कभी calculated आ जाएगा, तो आप उसको कैसे less calculated बनाओगे, इन सब में कुछ common है, दो common है, आप दो काट सकते हो, लेकिन जो भी आप काम करो, make sure कि उससे कुछ फाइदा हो रहा हूँ, जैसे इन सब में तीन common है, तो तीन काटूँगा, तो साइध फाइदा होएगा, तीन धाई, तीन सथे, किस, तीन दुनी, तुवार्ष, और तीन धाई, दस मिनट, अब क्या फाइदा होएगा, अब ये फाइदा होएगा, ये 7 km डाउंस्ट्रीम है, ये 28 km डाउंस्ट्रीम है, अब आपको तरीक के बता रहा हूं, कि कैसे हम सोल कर सकते हैं, लिनेर इक्वेशन टाइप के, ठीक, तो करें फिर, च्यार साथे 28 और ये 28, ये तो cancel out हो जाएगे, बाकियों को देखते हैं, क्या बनेगा, च्यार इंटू 10, 40, 40 में से 24 के, 16 km upstream जाने में कितना टाइम लग रहा है, च्यार इंटू 10, 8 गंटे और 40 मिनट हो जाएगा, यहाँ पर, 4 गुना करोगे तो, 8 गंटे में से 6 गंटे गए, 2 गंटे 40 मिनट, तो 2 गंटे 40 मिनट का मतलब होता है, 2, 2 by 3 hours, 8 by 3 hours, 8 by 3 hours में, यह 16 km upstream जा रहा है, अपना इंटरस्ट है कि एक गंटे में कितना जाएगा, उसी को speed बोलते हैं, upstream की speed क्या होईगा, एक गंटे में कितना जाएगा यह, 16 गंटे, 8 गंटे, 3, तीन दो निचा है, 6 km जाएगा, एक गंट, एक गंटे में 6 km upstream जाता है, तो ठीक है, अब यहाँ पर देखो, 6 का multiple देखो, यहाँ पर यहाँ यहाँ पर देख रहा हूँ, 6 km जाने में 1 गंटा लग रहा है, 24 km जाने में 4 गंटे लगेंगे, टोटल 6 गंटे लगे, यहाँ पर 2 गंटे लगे होंगे, 2 गंटे में 28 km downstream से लागा है, तो एक गंटे में कितना downstream जाएगा, 14 km downstream, simple, क्या पुझा है, speed of stream, difference divided by 2, 12 में से चाह गए, 8, 8 बुटे 2, 4, clear है, इसी काम को fast कर पाओगे, एक बार करके देखना, इसी क्वेशन में दुबार करके देखना, यहाँ पर मैं थोड़ इसी बसे, ज़्यादा चीज़े लिखते रहा हूं, कुछ चीज़े आप, स्किप कर दोगे, प्रैक्टिस के साथ, यह actual exam में पूछा गया question है, सीजिल टीर टू में है, देखें, मैं बोल रहा था है कि जुगाड से करेंगे, जुगाड से कैसे करेंगे, अगर ऐसा question आएगा, कि exam के अंदर आप जुगाड से कर पाएंगे, अपको strike होएगा, वो देखें, यह motor boat traveling at same speed, covers 25 km upstream, and 39 km downstream, in 8 hours, और यह बोल रहा है, मैं 30 km upstream, और 52 km downstream, तो देखो, यह दोनों distance उसने कब किये, downstream में किये, यह दोनों upstream में किये, तो उसकी जो downstream की जो speed है, downstream की जो speed है, most probably, अब यह ज़रूरी नहीं है, कि speed हमेशा integer में होएगी, 10.5 भी हो सकती है, लेकिन most probably, 39 और 52 को divide करती हुई होगी, यहाँ पर मैं जुगाड़ बता रहा हूँ आपको, तो आप बोलोगे हाँ जी सर, actual question exam में है वा, तो यहाँ पर कौन सा number दिख रहा है, जो इन दोनों को divide रहा है, 13, मैं ज़स्ट चेक करूँगा, इन दोनों को जो डिवाइड कर रहा है, पूर एक बात यह ध्यान रखना कि अप्स्ट्रीम जो चोटा रखना है, number downstream से, साथ नहीं सोरी 5 है, पाँच, चेक करूँ, डाउन्स्ट्रीम मैंने 13 माल ली, अप्स्ट्रीम 5 माल ली, उपर कंडिशन सेडिस्पाई हो रही कि नी, तो 525 यहाँ पर 5 गंटे, 13, 49, 5 और 38 गंटे, यह तो चेक होगी, निचे वाली भी चेक हो नीची है, अगर 5, 35, 37 गंटे, 13, 11 गंटे दोनों चेक होगी, तो यही है जी, यही है मामला, कुझे ना पूचा कहा है, speed of stream, difference by 2, 13 में से 5 गया, 8 गंटे, 2, 4, option 6, आया हुआ question, इनको दूसरे वे से भी बताऊंगा, इनसे मतलो, आया हुआ question, यह boat गेन को, 5 किलमेटर upstream, 7.5 किलमेटर downstream, 45 मिनट्स, लेकिन यहाँ पर तो क्या हुआ, fraction में आ गया, 2.5 किलमेटर upstream, यह रहने देते हैं, रहने देते हैं, तो कुलमिला के जुगाड है, यह जुगाड हम कब apply कर पाएंगे, जब question हमें apply, जब question हमें allow करेगा, जब question आपको चिला चिला कर बोलेगा, यह हम दोनों 13 के multiple हैं, यहीं से strike हो जाएगा, otherwise अपने normal method से करें, करें practice, 25 किलमेटर upstream, 49 किलमेटर downstream, इन 8 hours, अब मैं यह fast करूँगा, ठीक है, तो कि practice कर रहे हैं भी, 35 किलमेटर upstream, 52 किलमेटर downstream, इन 11 hours, यहाँ पर मैं क्या करूँ, किसे multiply करूँ, किसे काट दूँ, क्या करूँ, कटेगा तो यह नहीं किसी चीज से, तो चलो multiply ही करना पड़ेगा, तो यह 13 चोक्के बाववन है, यहाँ पर एक 3 दे देते हैं, ठीक है, और यह 13 ताली से यहाँ पर एक 4 दे देते हैं, और तो कुछ कर नहीं सकते हैं, ठीक है, तो यह दावन श्ट्रीम और डावन श्रीम कट जाएंगे, यह 13 इंटू 3 था, यह 13 ईंटू 3 इंटू 4 हाँ गया, 13 इंटू 4 है, मैंने सब को 3 दे दिया, तो 13 इंटू 4 इंटू 3, तो तो खटी जाएंगे अभी इनको देखते हैं 35 ती ए 105 पांच 25 तो के सो ए 105 में से सो गए 5 किलम्टर अप्स्ट्रीम 11 ती ए 33 आठ तो के यहां पर यह ज़्यादा है इसे आँ नहीं यही ज़्यादा है 11 ती ए 33 तो के 32 ती ती तो के 32 गए अब स्ट्रीम यह है तो पांच किलम्टर जाने में एक गंटा लग रहा है तो 25 किलम्टर जाने में कितना लगेगा पांच गंटे लगेंगे आठ में से पांच गए यहां पर तीन गंटे लगे होंगे यहां पर कितनी स्पीड है तीन गंटे में 49 किलम्टर एक गंटे में 13 किल नवर ग्राम वाइस के पड़, ये बताओ, बोट गन गो 5 km अप्स्ट्रीम and 7.5 km downstream in 45 minutes, रूत पड़ेगी तो गंटो में बतालेंगे, it can also go 5 km downstream and 2.5 km upstream in 25 minutes, how much time will it take to go 6 km upstream, upstream जाने में कितना time लेगी तो मैं कोशिस करूँगा, मैं downstream को ही काट तूँ, downstream को काट सकता हूँ, मैं को काट तो सकते हैं, इसको 1.5 से multiply करते हूँ, इसको 5 से डिवाइड करते हूँ, इसको 5 से डिवाइड करते हूँ, 5, मैं 10 कुना करते हूँ, यही सोच रहा हूँ कि directly upstream निकाल लें, downstream को काट दें, 1.5 से multiply करना उतना मज़ेदार नहीं, आप अपने लिकर लेते हैं, upstream को कोई काट लेते हैं, मैं क्या सोच रहा था, क्योंकि हमने यह देखना है कि upstream की speed कितनी है, तो फाइदा इसमें होएगा, कि downstream वाले को आपस में cancel करा दे, लेकिन वो cancel कराना, कम कैलकुलेटिव नहीं होएगा, इसके comparison में ज्यादा कैलकुलेटिव होएगा, तो चलो upstream वाले कोई कट वा लेते हैं, क्यों, क्योंकि यह 2.5 है, वो 5 है, तो निचे वाली को जश्ट 2 गुना करना है, बात बन रही है असानी से, तो क्यों जाता है दिमाग लगाना, तो यह 5 यू, 5 यू कट जाएगा, 5 दूनी 10, 10 में से 7.5 गए, 2.5 क्लाउंटर downstream जाने में, 12 दूनी 24, 12 इंटू 5, 6, 30, तो 30 किलोमेटर पर आर आगई downstream की speed, यह फिर downstream के में speed निकलनी थी, sorry, हम यहां से भी use कर सकते थे, अब stream की speed निकलनी है, अब मेरे को जाना है, यहां से भी use कर सकते हो, speed निकलनी है क्या सरो थे, देखो, कि धाई किलोमेटर downstream जाने में 5 मिनट लग रहे हैं, तो धाई किलोमेटर का डबल है, तो यहां पर total कितने मिनट लग रहे होंगे, 10 मिनट लग रहे होंगे, 25 में से 10 मिनट यहां लग गए, तो 15 मिनट यहां लग रहे हैं, धाई किलोमेटर upstream जाने में 15 मिनट लग रहे हैं, चाहे किलम्टर अफ्स्ट्रीम जाने में कितने मिनट लगेंगे एक किलम्टर अफ्स्ट्रीम जाने में 15 मिनट लगेंगे एक किलम्टर अफ्स्ट्रीम जाने में 15 बटे धाई इतने मिनट लगेंगे और 6 किलम्टर अफ्स्ट्रीम जाने में इंटू 6 इतने मिनट लगेंगे मैं से 5, 15, 16, 18 , 26. नहीं है मैंने थोड़े से क्याल्कुलेटिव क्वेशन भू ले रखे हैं ताकि मैं यह नहीं चाहता कि मैं सिर्फ आसान आसान क्वेशन करा के निकल लूँ जैसे एक्जेट क्वेशन आरहे हैं मेरा यह एम है कि exact exam के अंदर आप score करें तो यह नहीं कि exam में ऐसे आ रहे हैं ऐसे भी आ रहे है आसान भी आ रहे हैं थोड़े से कल्कुलेटिव भी आ रहे हैं तो आप एकदम से surprise नहीं होगे exam में आप surprise नहीं होगे यह equation आपको देखना को मिलें exam में जिस तरह के equation देखना को मिलेंगे हर तरह के हम यहाँ पर कवर करें ठीक है a motor bot can go to 8 अभी एक मैंने calculated equation उठा रहा है a motor bot can go to 8.4 km downstream and 4.8 km upstream कभी-कभी ऐसे calculated भी देखना को मिलेंगे in one hour it can go 17.5 km downstream and 9 km upstream in two hours how much time will it take to go this much in still water still water में speed निकाल लेंगे और बता देखो इसको कैसे करोगे बताओ calculation कैसे चोटी करोगे कई सारे तरिक है यह नहीं कि यह एक ही तरिक का है कई सारे तरिक हैं कैसे भी कर सकते हैं कि इसका पॉइंट हटा दें दस से multiply हम लब आप कुछ भी कर सकते हूं तो चलिए मकरना स्टार्ट करता हूं तो यह से करूँगा मैं इसको 12 से divide कर दूँ 12,7,84 पॉइंट से उना जाएगा ना 12,4,48 पॉइंट च्यार और यहां पर 12 इसको छोटा तो कर दिया एक वोटे बारा आ गया उपर एक वोटे बारा तो इसको सेम कर शकते हैं अब इनको कर शकते हैं सेम इसको अगर मैं 25 गुना कर दूँँ 25,75 याने की 17.5 यह इसलिए हमने 25 गुना किया कि यह कट जाए तो यह तो देखने की जरूत है नहीं यह तो कटी गया तो 25 चोके 100 यहां पर आ गया जी 10 10 में सेन हो गया एक किलम्टर अप्स्ट्रीम जाने में यह हो जाएगा 25 बटे 12 बटे 12 माइनस यह 2 गंटे 12 दूँदी 24 एक बटे 12 एक बटे 12 आर्श लग रहे हैं एक गंटे के बार में इससे में 1 किलम्टर जा रहा है तो एक गंटे में कितना जाएगा एक गंटे में 12 किल तो 9 km upstream कितनी देर में जाया जाएगा तो 9 km जाया जाएगा 9 बटे 12 distance upon speed यानि कि घंटे के 3 बटे 4 हिस्से में तो 2 में से इस 3 बटे 4 को घटा होगे बाक्य का time 4 दुनी 8, 8 में से 3 गया 5, 5 बटे 4 घंटे यहाँ पर लगेंगे बहुत कि अगर 5 डटे 4 गंटे में इतना downstream आ रहा है तो एक गंटे में कटी जाएगा है ना इसे मैं काटी देता हूं तो दूनी च्यार दो पंजे तस पत्चीस साथ दूनी चोधा तो डाउंस्ट्रीम की स्पीड आ गई जी चोधा अप्स्ट्रीम की स्पीड आ गई है वाई 12 उसने पुचा तो स्टील वाटर में स्पीड होएगी इन दोनों का सम डिवैडिड बाई 2 यानि की 14 और 12 26 बटे 2 यानि की 13 तो स्टील वाटर में स्पीड है 13 13 की स्पीड से इतनी दूर जाने में कितना टाइम लगेगा तो अप्षिन ठीक है यह TCS ने कुछ पेपर्स लिये थे ICAR के उनमें लगातार उन्होंने कैल्कुलेटिक क्वेशन्स पुचे थे तो उनके अंदर पुचा गया था तो यह उनके कैल्कुलेटिक क्वेशन्स में से अब को देख भी रहा है ठीक है तो ठीक है अब कुछ से मिसल कि करो हो जाएगा यह मत सोचना है कि होएगा नहीं थोड़ा सा दिमाग लगाना है जिना रुक के करो भी जाएगा तो हुआ क्या है मैं आपको सिच्वेशन बता देता हूँ ए बोट कवर्स ए राउंड ट्रिप चर्नी बिट्विन टू पॉइंट्स ए और बी इन रिवर इन टी आर्टी गंटे में एक बोट जो है राउंड ट्रिप की जरने कवर करती है यानि कि A से लेकर B तक जाती है और B से वापिस आती है दूसरा केस क्या है कि अगर बोट की स्पीड स्टील वाटर में डबल कर लें तो कितने हो जाएगी टू बी तो दूसरा केस है कि टू बी प्लस डबलू की स्पीड से जा रही थी और टू बी माइनस डबलू की स्पीड से आ रही तो यह दो केस है अगर यह इस स्पीड से ज पहले के comparison में कम time ले रही है ज्यादा बताओ कम ले रही है ये एक से 30 fraction है कम time ले रही है क्यों क्यों क्यूंकि speed बढ़ गई है पहले वाला ये कैसे दूसरे वाला ये कैसे क्यूंकि speed बढ़ गई है जाने की भी बढ़ गई है 2b plus w आने की भी बढ़ गई है पहले b minus w था उसमे एक B add ही हुआ है ठीक है क्योंकि speed बढ़ गई है तो अगर time का ये ratio है कि time 161 से 80 हो गया तो हम ये बोल सकते हैं speed 80 से 161 हो गई अगर पहले वाली speed 80 थी तो आज की speed 161 है overall जरने की तो पहले ये गई speed में आई speed में तो पहले वाली speed overall क्या होएगी same distance को अलग लग speed से travel किया है तो average निकाल दूँ average speed 2AB upon A plus B तो 2AB यानि की A plus B into A minus B यानि की B square minus W square 2AB upon A plus B यानि की this plus this that will be 2B तो ये पहले वाली speed है अब इसको मैं divide कर रहा हूँ नई वाली speed से मैं old speed को divide करूँगा new speed से अगर इस speed से जाए और इस speed से आए तो average speed क्या होएगी same distance अलग अलग speed से 2AB यानि की A plus B A minus B A square minus B square ठीक है upon upon में A plus B जो उपर चला जाएगा this plus this is equal to 4B old वाली speed और new वाली speed का ratio लिख दिया मैंने in terms में और actual में वो ratio है 80 upon 161 फिर क्या actual question है हाँ CGL tier 1 का actual question है तो अब इसको करें सोल क्या पूचा उसने आप से find the ratio of its speed in still water to that of speed of tariff ratio ही पूच सकता है B और W दो variable है इनका ratio ही आएगा यहाँ पर तो भी करके देख लेते हैं तो 2 गया B से B गया 2 से 2 पर गया 2 से गया 40 पर अगर इनको मैं cross multiply करूँ हूँ तो 161 धर आएगा 161 इधर आएगा तो अभी मैं mentally करूँ है देखो 161 B स्क्वेर अभी हाँ पर देखोंगा B स्क्वेर कितना हाएगा 24 B स्क्वेर इंटो 40 160 B स्क्वेर आपर 161 B स्क्वेर 160 B स्क्वेर इदर आएगा इधर सिरफ B स्क्वेर रह जाएगा ठीक इधर आएगा 161 W स्क्वेर उदर ये W स्क्वेर जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस 40 W स्क्वेर इधर 161 नेगैटिव का है तो उदर जाकर पोस्टिव का होएगा माइनस का 40 मिलेगा तो प्लस का 121 हो जाएगा मतलब यह बेसिक सी चीज आप कर शकते हूं बिना लिके करना चाहरा हूं ताकि आप ऐसे करो 120, 1W square तो आपको यह बता लग जाएगा कि B upon W is equal to 11 बटे 1 अगर बोट की speed 11 है तो water की speed 1 है अब यह क्या बोल रहा है यह न 11 बटे 1 बुलती तो नहीं कि find the ratio of speed in still water to that of the speed of the river तो still water में कितनी है बोट की 11 है और river की speed क्या है यह पूच रहा है find the ratio of speed in still water to that the river 11 बोट की speed still water में 11 है पानी में एक है क्लिए रहा है अगे बड़े P, Q and R 3 towns on a river which flow uniformly एक river है जो uniformly flow करती है Q is equidistant from P and R यह town P है यह town R है Q जो है इन दोनों के exactly बीच में equidistant है ठीक बहुती easy question है easily आप कर सकते हो कर लो मेरे बताने से पहले मुक्ता है भी भी I row from P to Q and back in 10 hours यह बोल रहा है मैं P से Q तक जाता हूं और वापिस आ जाता हूं 10 गंटे में यानि कि जाता हूं और वापिस आ जाता हूं यह पूरा काम मैं 10 गंटे में करता हूं ठीक है जी कोई दिक्ट नहीं है I can row from P to R in 4 hours और मैं बोल रहा हूं अब अगर मैं P से Q जाता हूं और वापिस आ जाता हूं 10 गंटे के अंदर तो मैं ऐसे बोल सकता हूं पाँंच गंटे जाने में लग रहे होंगे और पाँंच गंटे आने में लग रहे होंगे नहीं कौन मूर के जुिए चान बहते है एक तरफ डाउन स्ट्रीम होईगी एक तरफ इसे क्यों अब दिखो ज़ला ध्यान से नदी क्याप तक किस तरफ बहरीं थSQL यह का बता हूँ यह बोल रहा है P से R तक में 4 गंटे में जा सकता हूँ तो अगर यह P से R तक 4 गंटे में जा सकता है तो इतना तो पका पता है कि 2 गंटे इसको यहां से यहां लगते हैं P से क्यूँ और 2 गंटे सर यह क्यों पता है क्योंकि Q बीच में है ऐसे एक तरफ जाते होगे तो speed xc होएगी ना अधे distance में 2 गंटे ही लगेंगे पूरे में 4 लग रहे हैं तो यहां से जाकर वापिस आने में 10 लग रहे थे तो यहां से यहां तक जाने में 2 लगे इसका अमलब बाक्की के 8 गंटे पॉटल दस लग रहे थे जाकर आने में पकी के 8 गंटे क्यों से पी आने में लग रहे हैं आने में 8 गंटे लग रहे हैं खीकर से लग रहे हैं तो यह तो time का ratio है तो downstream की speed कौन सी है downstream की उपर वाली speed होएगी downstream में कम time लगता है तो time का ratio है 1 is to 4 तो speed का ratio होएगा 4 is to 1 downstream की speed 4 गुना है क्योंकि upstream में 4 गुना time लग रहे हैं अब यह क्या बोल रहा है compare the speed of my boat in still water तो still water में boat की speed क्या होएगी च्यार और एक 5 सम बाइटू यानिकी 5 बाइटू still water में यह boat की speed होएगी इसका ratio निकालना है किस से speed of my boat in still water with that of the river river की speed क्या होएगी difference बाइटू यानिकी 4 में से एक गया 3 बटे 2 तो 5 is to 3 होज़े है ठीक clear है clear है xy are two points in the river point p and q divide the straight line xy xy 2 point है किसी river के अंदर यह x रहा y रहा पानी के ओपर बना रहा है फिर पास ऐसा pen है जो पानी के बना देता है p and q divide the straight line xy in three equal parts तो तीन बराबर हिस्वों में बाट रहे है p ओट एक वाई लाइग the river flows along xy river ऐसे flow करती है and the time taken by a boat to row from x to q एक boat को x से लेकर q तक अब बात को द्यान से सीखेगा एक boat को x से लेकर q तक जो time लगता है and from y to q और y से लेकर q तक जो time लगता है उसका ratio उसने बता रहा है four is to five time का ratioॐ ह 이 है शेकर आगर x से लेकर q तक जो time लग रहा है तो ये P तो X और Q के बिलकुल हाफ में है यानि कि X से P तक उसको अगर 2 unit time लग रहा है तो P से Q तक उसको 2 unit time लग रहा है ऐसे बोल सकता हूँ और Y से Q आओ या Q से P आओ बात तो एक ही है ये distance और ये distance पराबर है या फिर P से X आओ ये distance पराबर है यानि कि उस तरफ जाने में उसको अगर 2 unit time लग रहा है तो इस तरफ आने में इसको 5 minute time लग रहा है तो speed का ratio तो उल्टा हो जाएगा उस तरफ जाने में speed ज्यादा होईगी इस तरफ कम होईगी the ratio of speed of the boat downstream तो इसका मतलब उस तरफ downstream है तो यह है time, यह मैंने time लिखा, तो speed क्या हो जाएगी, इसकी उल्टी, downstream में speed कितनी हो जाएगी, 5, और upstream में speed कितनी हो जाएगी, 2, अब यह क्या पूछ रहा है, ratio of speed of the boat downstream, तो downstream की speed तो भाई 5 है, इसका ratio किससे बताना है, to that of the river current, तो river का current क्या होएगा, इन दोनों का difference by 2, 5 में दो गए, 3, 3 बटे 2, तो 2 उदर जाकर multiply होएगा, 10 is to 3, this is the answer, option A, ठीक है, clear है, पताईजरा, 3, आएगा, The boat sails downstream from a point P to Q which is 24 km away from P and then returns to P, तक फ्र वापप प्राजाती, if the actual speed of the boat in still water is 6 km per hour, the entire trip from P to Q takes 3 hours less than that of Q to P. what should be the actual speed of the boat यानि कि आगे question आ गया इसको ignore करो इससे पहले पहले से हमें कोई चीज मिलेगी इसने बोला है what should be the actual speed of the boat to sail from P to Q into R P से Q तक दो घंटे में अगर जाना चाहरे हैं तो actual speed क्या होनी चाहिए यानि कि हम options भी use नहीं कर पाएंगे उसने इस त्रिक्के से question पूचा कि option यूज करने में मुश्किल हो तो मैं option यूज नहीं कर सकते हैं नहीं तो मैं यही बोलने माला था कि पहला त्रिक्का तो option बढ़ते हैं अब दूसरा त्रिक्का देखते हैं एक दूसरा त्रिक्का क्या है बोट की स्पीड अगर 6 km पर आ रहा है और पानी की स्पीड मैंने मान ली W तो ध्यान से सुनिएगा 12 km का distance है एक तरफ यह जा रहा है 6 प्लस W की स्पीड से और एक तरफ यह आ रहा है 6 माइनस W की स्पीड क्लियर है और आप average speed वाला तरिक का यूज कर सकते होगे नहीं कर सकते हो average speed वाला नहीं कर सकते है तो अभी दो ही तरिक के पहले एजी से बता हूँ यानि कि हमें वही यूज करना बढ़ेगा तो एक बार मैं आपको basic तरिक का बता दू फिर वो S1 S2 वाला बता बात करेंगे तो टोटल दीस्टस्ण्स 120 km है तो भी सकलम्टर कर दिस्टान्स अगर मैं 6 माइनस्ट की speed से जा रहा हूं तो कुछ Hag लगेगा और 24 किलम्टर का डिस्टान्स अगर मैं 6 दिब्लु की speed से जा रहा हूं тो कुछ टाइम लगेगा distance पॉक्ण ताइम आएगा और इन टाइम के बीच में तीन गंटे का फरत तो यह है तरीक क्लियर है इसमें कोई भी दिक्त है कोई दिक्त नहीं है इसमें आपको डबलू की वैल्यू मिलेगी आप अपर मेरे खल क्या होगा डबलू की वैल्यू अगर लोग यह है तो इस माइनस इस टू पार अलग स्पीड से ट्रेवल किया आपर अलग स्पीड बतार रखता है यानि यह वही वाली सिच्वेशन है कि distance is equal तू इसफीड लग स्पीड से जो ट्रेवलःल किया जाता है speed के बीच का फरक यहां आता है time के बीच का फरक यहां आता है तो distance कितना है, same distance को अलगलग speed पर travel किया गया, कौनसे distance को, 20 km को, total distance 46 मत कर देना, same distance को, एक बार 24 को इस speed से, एक बार 24 को इस speed से, तो 24 is equal to, 6 plus w, into 6 minus w, क्या होएगा, 37 minus w square, divided by, इन दोने के बीच में, यहाँ पर भी quadratic बनेगी यार, इन दोने के बीच में, कितने आ गया, फिर 2 w का, यहाँ पर भी quadratic बनेगी, इन टू, time के बीच में, कितने आ फरक है, 3 का, यहाँ पर quadratic थोड़ी से, जल्दी बन जाएगी, बस यही फरक होएगा, तो 3 से, अगर मैं इसको काटू, तो यह जाएगा, 3, 8, 24, 2 को, अगर मैं इदर लेकर आउँ, यह हो जाएगा, 16 w, ठीक, तो इन सब को, अगर मैं इदर तो sum 16 हो, 18 दूनी 36, ठीक है, sum 16 है, तो बड़े वाले को positive रख दिया, यही बात है क्या, 16 आजाएगी, उसकी speed, पानी की speed यार, ऐसे थोड़ी हो सकता है, तो आहे मजाग कर रहे हो हमरे साथ, ही तो, sorry, my mistake, यह 16 w है, मैं इन को इदर लाया था, इसका sign नहीं बदलना, पानी क speed जो boat से तेज आगे, फिर question थोड़ी होएगा, clear, sum जो हो, minus 16 है, तो बड़े वाले को negative करना आपड़ेगा, यानि कि पानी की speed है, 2, negative तो होनी सकती speed, तो पानी की speed 2 है, अब देखते हैं, वो क्या बोल रहे है, what should be the actual speed of the boat, boat की actual speed क्या होनी चीए, अगर P से लेकर Q तक 2 क्लोमेटर का gap है, तो 24 किलोमेटर, अगर आप 2 गंटे में जाना चाहरे हो, तो 12 की speed होनी चीए, ठीक है, और P to Q क्या है, P to Q क्या है, a boat says downstream from P to Q, P to Q downstream है, तो यहने कि downstream की speed 12 क्लोमेटर पर होनी चीए, तो पानी की speed 2 है, और downstream की हमें चीए 12, यहने की boat की speed हमें क्या चीए 10, बोट की speed 10 होनी चीए उसके समें, तो उसने question को इस तरीक के से पुचाना है, और यह option उसन ना कर पाए, ठीक है, clear, आगे बड़े, यह बताओ, A motor boat whose speed is 20 क्लोमेटर पर आर in still water, takes 30 minutes more to go 24 क्लोमेटर upstream, then to cover the same distance downstream, ठीक, If the speed of the boat in still water is increased by 2 क्लोमेटर पर आर, then how much तमल भी है, तो question ही हो गया, इसे पहले बाले से हमने information निकाल ले, ठीक है, यहाँ पर एक तो बेसिक 22 क्लोमेटर का distance है, उसी तरीके से कर लेते हैं, देखो, 22 क्लोमेटर का distance है, एक बार उसने कितनी speed से cover किया हुएगा, आपको एक्जाम में यह लिखने की जरूद नहीं है, समझाने के लिखता हूँ और एक बार, उसकी speed 20 की है, तो माल लो, पानी की speed x है, तो 20 प्लस x से जा रहा है, तो same distance को अलगले speed से travel किया, जी हाँ sir, और time के बीच का gap गिवन है, 30 minutes more, तो वही वाला आपना, d is equal to s1, s2 वाला, तो distance कितना है, 24, 24 is equal to s1, s2, यहने कि this into this, तो कितना हो जाएगा, च्यार्ट रो माइनस x square, divided by इन दोन के बीच का gap कितना है, and this minus this करो होगे, तो 2x, और time का फरक कितना है, यहाँ पर delta speed होती है, यहाँ पर delta time, that is 1 by 2 r, फिर से quadratic बनेगी, last वाले equation और यह वाले equation दोनों आए हुए है, यह मत सोचना कि आए हुए नहीं है, और यह हमें ऐसे ही करने पड़ेंगे, यह basic से कर लो, same ही बात है, लेकिन, because मैं आपको यह method बता चुक यह 24 km जो है, 20 प्लस x की speed से जाओ, 20 माइस x की speed से जादा time लगेगा, यह फिर 20 प्लस x की speed से जाओ, आद्धा गंटा लग रहा है, exactly same ही चीज़ आएगी, ठीक है जी, करते हैं इसको, दो दुनी 4x तो यहां पर हो जाएगा, 96x, तो x square प्लस 96x, तो इकटेगा क्यों नहीं, minus 400 यह आएगा, गड़ बड़ तो नहीं कर दिया है, देख लेते हैं, minus 400 equal to 0, 22 किलाउम्टर की बाद, 22 किलाउम्टर upstream, then to go with the same difference, 20 plus x, 20 minus x, प्लाठा, 4, ठीक, चैर स्रो को मैंने इस तरीक के से तोड़ना है, जो हाँ दिखतो रहा है, source यार, जो चैर स्रो, और sum जो है negative हो, यानि कि बड़े वाला negative, quadratic equation की समझ है, इतना quadratic equation के बाद यहाँ आप easily कर पाऊगे, यानि कि x की value जो है, वो 4 है, यानि कि पानी की speed 4 है, अभी क्या पूछ रहा है, if the speed of the boat in still water is increased by 2 km per hour, जो बोट की speed है, वो 20 है, 20 की वजाए अगर यह दो बढ़ा दी जाए, तो 20 और 22 km अगर इसकी speed हो जाए, how much time will it take to go 39 km downstream, तो देखो, अगर बोट की speed 22 हो जाए, और पानी की speed 4 है, तो 26 की speed हो गई, तो 39 km downstream, 39 km downstream जाने में कितना time लगेगा, बोट की speed 22 है, पानी की speed 4 है, तो 26, speed हो जाएगी, और 30 km upstream, कौन से exam का है, चीजी LTR1 का है, 22 में से 4 गया, 18, actual exam का question है, कई बारे से time taking question दे देते हैं, 3, 2, 6, 3, 18, 7, 5, 30, 3, 9, 2, 5, 10, कि इन तिये 9 और 10, 19 बटे 6, 6 तिये 18, 3 गंटे, एक बटे चाहे आने कि 10 मिनट, 3 गंटे 10 मिनट, that is option B, ठीक है, clear है, एक रो, एक मैन कन रो एक बोर 78 km downstream and 42 km upstream in 6 hours, ठीक भाई, दा स्पीड अफ दा स्ट्रीम इस तिस, इन हाव मनी आर्श कैन ही रो, ठीक है, कि इतने गंटे में, एक दिस्टेंस अफ 100 km इन श्टील वाटर, ठीक, option तो यूज कर नहीं सकते है, वही basic तरिका यूज करेंगे, 78 km मैंने water की speed को माल लिया, W, if the speed of the stream, अच्छा, stream की speed given है, तो boat की speed को मैंने माल लिया, B, जिस speed से वो rowing कर सकता है, boat चला सकता है, B, तो 78 km downstream हो जाएंगे, B plus W से, B plus 6 से, तो यूज को टाइम लग रहा है, तो यूज को टाइम लग रहा है, तो यूज बेसिक भी हमें आना चाहिए, बस, that's it, करें, निकलें B की speed, यूज करेंगे, यूज साथे 24, तेरा चिक अठाटर, ये इदर जाएगा, 13 B, माइनस 78, ये दूर जाके multiply होएगा, 7 B, plus 24, निचे के आएगा, इन दोनों का product, तो उसको मैं उदर भेज देता हूँ, ये हो जाएगा, 20 square, माइनस 36, अभी देखते हैं, तो हर एक चीज को मैं उदर भेज जूँगा, ठीक है, इन दोनों को भी देखते हूँगा, तो ये दोनों क्या हो जाएगा, 8 में से 2 हो गए, 6, 7 में से 4 गए, 3, माइनस 36, माइनस का 36, माइनस का 36, उसको कट जाएगा, माइनस का 36, माइनस का 36, कट गया, इस इकल टो 0, यानि कि, B square is equal to 20, अब यह क्या बोल रहे है, in how many hours can he row the boat, a distance of 100 km in still water, तो 20 की speed है, 100 km जाने में, इसको 5 गंटे लगेंगे, 20-500, ठीक, clear, ये कुछ question एंड में, जश्ट ऐसे ही, प्रेक्टिस के लिए लिए है, तकि हर एक तरह के question का, सामना कर पाओ, किसी PDF को रगड़ देना, बार-बार अपने course के, क्योंकि ये चीज़ बार-बार बोल रहा है, क्योंकि जरूरी है, तभी आपके दिमाग में जाएगी, ये विच्छे धीट होते है, एक बार में नहीं जाते हैं, उनके दिमागे, ये swimmer swims from a point A, against a current for five minutes, तो मालो current उस तरफ जा रहा है, और ये है point A, तो वो swimmer जो है, current के against ऐसे पांच मिनट तक आता है, कही न कहीं पर पहुँच जाएगा, ठीक है, मालो point C तक पहुँच गया, current के against में जा रहा है, and swims backward in favor of the current, तो देखो, यहां से यहां तक पांच मिनट तक चला, current के against में, और फिर current के favor में है, तो आप बोलोगे sir, यहां पर भी पांच मिनट चला, यहां पर भी पांच मिनट यही पहुच जाएगा, नहीं, यहां पर current के खिलाफ था, तो मंदी स्पीड से चल रहा था, यहां पर current के साथ है, तो तेज स्पीड से जाएगा, तो दूर तक चला जाएगा, और वो पहुच गया point B तक, यह बोल रहा है, अगर A से लेकर B तक 100 मेटर है, तो current की स्पीड बताब, यह question है, बहुत ही आसान, पहले माप को, बहुत ही basic वे से बताऊंगा, फिर actual में, थोड़े से practical वे से बताऊंगा, जिससे कुछ सेगिने में कर सकते हैं, लेकिन पहले situation को समझेना जरूरी है, इसलिए basic से समझाँ, देखो, जो वो बंदा है, swim कर रहा है, उसकी स्पीड में माल लेता हूँ B, ठीक है, और जो water है, water की स्पीड में माल लेता हूँ W, तो वो यहां से यहां तक आया, 5 मिनट में, कौन सी स्पीड से आया, B प्लस W की स्पीड से, तो यह है स्पीड, और इसको गुणा में मैं कर रहा हूँ, टाइम, स्पीड इन्टु टाइम क्या हूएगा, डिस्टंस, टाइम यानिकी 5 मिनट, यह स्पीड जो है, यह मीटर पर मिनट माल लेता हूँ, क्यों सर, पर मिनट क्यों माल रहे हूँ, यह पांच मिनट का टाइम है, एक जैसी उनिट होनी चीए, तो पांच मिनट वो यहां से यहां आया, तो यहां से यहां का डिस्टंस क्या हूएगा, स्पीड इन्टु टाइम, फिर वो यहां से यहां तक चला गया पांच मिनट में, तो यह वाला डिस्टंस क्या हूएगा, स्पीड इन्टु टाइम, यानि कि this minus this is equal to 100 तो दोनों में 5 common है जी हाँ sir मैंने 5 common ले लिया सिर्फ मैं इसमें से गटा रहा हूँ और इसमें से इसको गटा होगे तो क्या बजएगा 2W, हाँ जी sir 2W that is equal to 100 meter ठीक है 5 दोनी 10, 10 तो W के आगया W आगया 10 meter per minute मैंने per minute में ली थी ना स्पीड यह हो तो क्योंकि time minute मृ था एक मिनट में 10 meter ज्या सकता रहा है वह बोल रहा है km और रार में बतव क्लोमेटर पर रार का हखाए है exile में गंट्य में कितनी दूर जा सकता है पानी ठीक है एक मिनट में 10 में जा सकता है तो एक गंटे में 60 मिनट होते हैं उ 60 मिनिट में कितना जाएगा इसको 60 गुना कर दो 600 मीटर कि बूल रहे किलो मिटर में बताओ तो पॉइंट 6 किलो मेटर 600 मिटर का क्या मतला पॉइंट 6 किलो मेटर पर रहा है अब दूसरे तरीके से देखो देखो जब यह बंदा करंट के अगेंश्ट जा रहा था तो उस बंदे ने कितनी देर तक एफ़र्ट लगा है उस व्यक्ति ने कितनी देर तक एफ़र्ट लगा है आप बोलोगे सर्फ पांच मिनट तक पांच मिनट तक उसने एक्वर्ट लगाया है लेकिन पानी उसको ओपोजिट धकेल रहा तो दो छीजों ने यहां पर एक्वर्ट लगाया है उस आदमी ऊपन ने भी अपना एफर्ट लगाया है और पानीने भी एफर्ट लगाया है तो पानीने इस peng न गया है पानीन इस ट्रेक्शन में पैनीन जर द्धो यहां से अफर्ट रहा है तो भी पहली पांच मिंट्ट ऐसे करते हैं वो कहीं पर खड़ा था यहां पर खड़ा था तो पहली पांच मिनट दो चीज़ें एफट लगा रही है पहली पांच मिनट में पानी उसको उधर ले जा रहा था पांच मिनट तक पानी पांच मिनट तक उसको जितना उधर ले जा सकता है उतना वो ले गया उसको लेकिन बं मिनट उदर जाने के लिए एफर्ट लगाया िए पांच मिनट फ़िसको मैं कैसे लिखू मुझोओ डिकना चाहँ का règon और बंदे ने 5 मिनट इधर आने के लिए effort लगा तो ये दो situation हुई, पहले ये हुआ, तब वो A से C आ गया था, फिर दूसरे नमबर पर ये हुआ, वो C से बीच लगा था, तो इन दोनों effort को अगर आप जोड़ोगे तो आपको ये पता है, या बंदे ने 5 मिनट इधर आने के लिए effort लगा या बंदे ने 5 मिनट उदर जाने के लिए effort लगा ये तो cancel ही आउट ही हो गया न, अगर नदी ना बह रही होती तो 5 मिनट आप इधर आते है, 5 मिनट उदर चले जाते है तो उसी जग़ा पहुंच जाते है आप, ठीक है, आपने अपने effort को cancel कर दिया न, 5 मिनट ना जा सकता है, कितना जा सकता है 100 मिनट, 10 मिनट में, 60 मिनट में कितना जा सकता है, इसका 6 मिनट, 600 मिनट, पाने की speed, क्या लिखने की जरूरत है, नहीं, अगर आप समझ पाऊ तो, ठीक है, option D, इस्तियां से, यह देखो, two boats A and B start towards each other from two places, 108 km apart, तो 2 places हैं 108 km apart हैं, दो boat start कर रहे हैं, boat A and B in still water, speeds of boat A and B in still water are, यहां से boat A start कर देगी, यहां से boat B start कर देगी, तो boat A की speed है 12 km apart, यह 12 की speed से उदर जाएगी, यह 15 की speed से उदर जाएगी, जी हां, if A proceeds downstream and B proceeds upstream, यह तो downstream आ रही हैं कि पानी की speed इस तरफ हैं, तो बताओ कितनी देर में मिलेंगी, यहां पर answer क्या हो जाएगा, तो पानी की speed तो बता नहीं रखी, कैसे पता से लेगा, तो देखो, अगर यह downstream आ रही हैं, अगर दो boats, opposite, दो चीज़ें, opposite direction में आ रही हैं, तो उ actual में इस boat की speed होएगी, 12 plus w, यह 12 plus w की speed से जाएगी, और यह boat आएगी इस तरफ 12 minus w की speed से, तो जब आप इन दोनों boats speed का sum करोगे, तो क्या होएगा, w से w कट जाएगा, यह 12 minus w नहीं, sorry, 15 minus w, तो 15 और 12, 27 हो जाएगा, तो मैं कहें क्या रहा हूँ, कि नदी के उपर जब भी इस चीजी आमने सामने से आएं, तो पानी एक को मदद कर रहा होगा, और उतनी ही speed से दूसरे के अगेंस्ट आ रहा होगा, पानी का effort cancels out हो जाता है, एक को मदद करता है, एक के अगेंस्ट आता है, तो पानी को ignore किया आपर. जब नदी के उपर चीजी आमने सामने की directions से जा रही हो तो पानी को ignore करो उनकी net speed उतनी रहेगी जितने उनकी net speed है तो 27 की speed से 108 km को अगर कोई कवर करेगा तो 4 गंटे लगेंगे क्यार गंटे में डिस्टेंस कवर हो जाएगा इसी के साथ हमारा यह लेक्टर खतम होता है सारे टाइप कवर हो गया है बोटन स्ट्रीम के अपनी PDF को बार-बार करना अगर आप एक्चॉल में जोब चाहते हैं अगर भाई एक्चॉल में नहीं चाहते हैं तो उसमें मैं कुछ से नहीं कर सकता है अधर्वाइज मैं आपने पूरे में पूरे में पूरे एफ़र्ट लगा रहा हूं यह आपको बेस्ट में तर मिले और एक भी टाइप का क्वेशन आप से एक भी टाइप का 100% प्रफेक्शन से भी आगे जाकर काम करने के आपके उपर डिपैंड करता है अभी आप कितनी बार रिपीट करते हों कि अगली वीडिया में विलता है अलो डियर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर अभी कंसेप्लेक्शर 9 हम करने वाले हैं तो हम रेसीज जो कंसेप्ट है रेसीज के कुछ कुछ क्वेशन होते हैं ए ने बी को रेस में इतने म में षरा दिया इस टाइंप के क्वेशन होते तो कभी कभी वो क्वेशन लीनियर ट्रèces पर चलते हैं लीनियर याणि की स्ट्रेट सिद्रेजर से सूमीटर की रेस हरुते हैं कभी कभी को वो क्वेशन्स शर्कुलर ट्रेक्स पर जो दोनों तर tract ik Bright ग्क्राइशन्स हम करना अंव स्टार्ट करेंगे.. पहले लीनियर क्वेशन्स करेंगे.. पिर स्रकुलरรर के क्पाि हो यही करेंगे, स्स container करेंगी? मज़ेदार है तो आपको मज़ा आएगा ये questions करने में तो सबसे पहले मैं आपको इनकी terminology बता दूँ कि इन questions के अंदर भाशा कैसे use होती है terms कैसे use होते हैं हिंदिय और इंगलिस तोर्णों में बता दूँगा attention मतलब तो देखो एक एक करके इनको समझते हैं कि directly हम questions करने पर जंप कर सकते हैं कि a beats b by 10 meters in 100 meter race मालोगर ऐसी statement हो तो उसका मतलब क्या होगा कि a जो है b को यह नहीं कि वो पीटता हुआ ले जाता है 10 meter तक पीट का मतलब यह अंग्रेजी जो हो यह कई ऐसी बना दी है लोगों ने अंग्रेजों ने ऐसी अंग्रेजी बना यह क्या बता है हिंदी में तो साफ साफ पता लग जाता है कि वो 10 meter से हरा यह बोल रहें पीट देता है कोई वच्छा इसको ऐसे सोच जाए कि 100 meter की race में 10 meter पीटता वा ले जाता है यह बी देखो ए जो है बी को 10 meter से हरा देता है 100 meter की race के अंदर इसका मतलब क्या है कि अगर ए और बी दोनों यहां से race करना start करते हैं यह यहां से यह starting point है तो जब A बिलकुल end पर होता है जब A अपनी race को खतम कर देता है तो B जो है उससे 10 meter पीछे होता है यह उसको 10 meter से हरा देता है यह clear है इस बात का मतलब यह आपको पता होना चीए तो इसमें हम क्या deduce कर सकते हैं हम यह deduce यानि कि क्या interpret कर सकते हैं क्या समझ सकते हैं यह आप पाता है ठीक है यह है distance अबिकोज जो मैं पता है 100 meter की race है एने race कतम कर लिए और B जो है उससे 10 meter पीछे है यहनि कि जितने time में A जो है 100 meter भाग पाता है जितनी देर में A 100 meter की race कतम कर लेता है B जो है वो 90 meter ही भाग पाता है ठीक है तो race जो है वो same time पर start होती है अभी उसको race बोल रहे हैं यह थोड़ी है कि एक बंदा आद्द्य गंटे पहले निकल लिया है race same time पर start होती है दोनों इकठे भागते हैं तो same time के अंदर उसी time के अंदर A ने 100 meter distance ट्रेवल किया है B ने 90 meter distance ट्रेवल किया है same time के अंदर दोनों ने बराबर time लिया अगर time constant है तो distance is directly proportional to speed दोनों same time तक भाग गये हैं यह अमने variation के अंदर किया है तो distance का जो ratio है वही ratio होएगा speed का यानि कि A और B की speed का ratio होएगा 10 is to 9 एक तो यह बात बहुत ही ज्यादा use होएगी यह अभी रटलो यह मैं आपको पहले समझा चुका हूँ अच्छे से कि अगर time constant है तो distance जो है speed के directly proportional होएगा अगर हमें speed का ratio मिल जाए तो distance का ratio मिल जाएगा distance का ratio मिल जाएगा यह दोनों एक ही है distance का ratio, speed का ratio एक ही बात है clear है जी then again a beats b by 10 seconds in a 100 meter rate a b को एक स्वा मिटर की race में 10 seconds से beat करता है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है मेरे भाई कि जब a race को खतम कर लेता है तो b इतनी पीछे होता है जब a race को खतम कर लेता है तो b इतनी पीछे होता है कि बाकी के distance को कवर करने में उसको 10 seconds लगते है जब a race कतम कर लेता है उसके 10 seconds बाद b race कतम करता है clear, simple सी बात a can give a start of 10 meter in 100 meter race a can give b, यहाँ पर b कर लेते है a जो है वो b को एक start दे सकता है 10 meter का 100 meter की race 10 meter आगे से शुरू करने देता है हिंदी में ऐसे होगा इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि भाई a जो है वो कई बार ऐसे होते है बंदेर रहे भाई अपने भाई को हलके में मतलब है ठीक है मेरे से 10 meter आगे से race शुरू कर लियो तो फिर भी अरा दूँगा तरह तो यानि कि a क्या कर रहा है a b को 10 meter का start दे सकता है a can give इसका मतलब यह है कि b को 10 meter आगे से भी अगर आप भगाओगे b को 10 meter आगे से भी भगाओगे तो भी दोनों इकठे ही race को खतम करेंगे a इतनी तेज भागता है कि b को 10 meter आगे से भी भगाओगे तो भी इकठे race खतम करेंगे यानि कि वो 10 meter का start दे सकता है फिर भी उसी time पर पहुंच जाएगा अगर वह ऐसे बोले कि 100 meter की race में 10 meter का start दे सकता है यहाँ पर भी हमें यह पता लग गया क्योंकि b यहाँ से भाग रहा है कि जितनी देर में b जो है 90 meter distance भाग रहा है जितनी देर में b 90 meter distance भाग रहा है यह जो है उतनी देर में पूरा 100 meter का distance भाग रहा है यहाँ पर भी हमें यह पता लग गया कि अच्छा कि इनके distance का यह ratio है same time में distance इस ratio में भागते है speed का ratio पता लग रहा है यही terminology है और उसके बाद अपनी पुरानी time and distance वाली समझ है जो भी हमारी समझ है यही चीज यूज होगी यह सारे questions हो जाए पहले बहुती पैरे पैरे आसान आसान questions करेंगे और उसके बाद बहुती बड़ी अबड़ी question भी हमेशा कितर है पहले आपका दिल रखने के लिए कि आप से भी कुछ question हो जाए आपको समझाने के लिए कि दिरे दिरे बेस बने दिरे दिरे और मान लो कोई बच्चा है उसकी catching power काफी बढ़िया है उसको आसान question नहीं चीए कि सर मेरे को आसान question नहीं चीए मैं तो directly tough से start आपके लिए भी फाइदा है दिरे दिरे स्टार्ट करने में क्यों आपका बेस और बढ़िया हो जाएगा यह नहीं कि यह कमजोर बच्चों के लिए नहीं यह सब के लिए हैं सब को फाइदा है धीरे धीरे स्टार्ट करने में आपकी concept clarity और ज्यादा deep हो जाएगी ठीक है यह नहीं बोल सकते हैं कि मेरी आंके तेज हैं तो मुझे एक ऐसा चस्मा दे दो इसके सिसे से खराब कर करेगा clarity सब को help करेगा एक एक एन बीट बी बाई 10 मीटर इने 100 मीटर रेस इसका मतलब यह है कि A B को 10 मीटर से बीट कर देता है यानि कि जितनी देर में A 100 मीटर की रेस पूरी करता है उतनी देर में B विचारा उससे 10 मीटर पीछे रह जाता है 90 मीटरी दोड़ पाता है 10 मी यह इनके distance का ratio है और same time में travel किये गए distance का ratio और मैंने आपको बताया था कि जो distance का ratio है वही उनकी speed का ratio होएगा तो इनकी speed का क्या ratio है 10 इस टुनाइग यही पूसत रहे आप से तो यह तो हम mentally बता सकते हैं बता सकते हैं कि नहीं तो आगे से हम directly इसको use कर लेंगे अगर कोई हम में बताएगा 100 meter की race में वो उसको 10 meter से beat कर रहा है यह 100 बाग रहा है यह 90 बाग रहा है तो इसकी speed 10 है तो उसकी no है हम directly भी ऐसे निकाल सकते हैं equation करने के लिए directly statement use कर शकते हैं in a race of 100 meter a gives a start of 10 meter to b तो b को 10 meter आगे से भागने दे सकता है याने कि b जितनी देर में 90 meter भागेगा वो 10 meter आगे से भाग रहा है भी उतनी देर में a जो है पूरा 100 meter भाग लेगा because a 100 meter भागता है तो भी उतनी देर में 90 meter भागता है इनके distance का ratio है तो इनकी speed का ratio है 10 is to 9 आगे despite this a wins अच्छा sorry my bad मैंने ये question आगे पढ़ानी मैरको लगा इसी आगे ये information दे रहा है मैरको लगा आगे question ऐसी था यहां तक है सारी information ये सारी इकट्टी पढ़नी पढ़ेगी न क्या है in a race of 100 meter a gives a start of 10 meter to b इसका मतलब ये है कि a जो है वो b को 10 meter आगे से भागने देता है उसक के बाद भी वो हार जाता अगर statement यहीं पर खतम हो जाती कि a b को इतने का start दे सकता है a can give यहां पर क्या है a gives a ने दिया can give का क्या मतलब होता है a इतने का start दे सकता है यह इतने मिटर आगे से start करना allow करेगा तो भी एकठे finish करेंगे यहां पर उसने बोला है कि a ने इतने का start दिया हमें पता नहीं हो कितने का दे सकता है start उनकी speed का ratio में नहीं पता ओके a ने b को 10 मिटर आगे से भागने के लिए allow किया फिर भी a wins the race by b meter इसका मतलब फिर भी a end line पर पहले पहुंच गया b जो है उससे 20 मिटर पीछे था याने कि जितनी देर में a ने यहां से यहां तक क का ही distance ट्रेवल किया total distance कितना है total distance है जी 100 मिटर तो बी ने 20 मिटर यहां पर पिछे रहा गया 10 मिटर यहां पर आगे से किया था सिरफ 70 मिटर का distance ट्रेवल किया जितनी देर में a ने 100 मिटर का distance ट्रेवल किया उतनी देर में b ने 70 मिटर का distance ट्रेवल किया इनकी speed का क्या ratio बालूँगा ना कि same time because time constant है तो distance का जो ratio वही speed का ratio होएगा इतना आप समझ जाओगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है यह बताओ यह यह देखता हूँ आप कर पाओगे कि नहीं किसी समझ के पर बेस्ट और if a and b run with their normal speeds a can beat b by 10 meter in a hundred meter race अगर a और b normal speed से दोड़ेंगे a b को 100 meter की race में 10 meter से beat कर देगा यानि कि a जितनी देर में 100 meter दोड़ेगा b उतनी देर में 90 meter दोड़ेगा इनका distance का ratio है तो इनकी speed का ratio क्या होएगा 10 is to 9 clear है okay जी इनका distance का क्या ratio होएगा 10 is to 9 speed का क्या ratio होएगा 10 is to 9 यह सेमी बात है okay instead if b runs 25% faster अगर b अपनी speed को 25% तेज कर ले और a normal speed से दोड़े तो ठीक है b 25% तेज कर ले आने कि 9 into 5 by 4 clear 9 into 5 by 4 b इतनी कर ले और a इतनी ही रहने दे तो इनकी नई speeds आ जाएंगी b ने अपनी speed बढ़ा ली इसने इतनी रहने दी तो इनकी नई speeds का मैं ratio देख रहा हूँ पांच पांच तुनी 10 च्यार इदर आएगा च्यार दुनी 8 तो a और b की speed का ratio क्या हो गया 8 is to 9 हो गया अगर इसकी speed 8 है तो इसकी speed 9 है या फिर हम यह बोल सकते हैं because यह ratio speed का भी है distance का भी है तो वो जैसा भी question पुछे वहां पर आप same ratio यूज कर सकते हो clear है यह दिमाग में रखोगे ठीक यानि कि जितनी देर में यह 8 meter भागेगा उतनी देर में 9 meter भागेगा same time में यह जो distance cover करेंगे उसका भी ratio है तो अब तेज कौन है तेज कौन है slow कौन है अगर race होएगी तो कौन जीतेगा और इसी situation को आप पता है कैसे यूज कर सकते हो आप ऐसे यूज कर सकते हो कि जितनी देर में यह 9 meter भाग रहा है उतनी देर में 8 meter भाग रहा है यानि कि अगर 9 meter की race होई न तो यह इसको 1 meter से बीट कर देगा एक मेटर से बीट कर देगा अगर 9 meter की race होई तो उतनी देर में 9 मिٹر भाग लेगा उतनी देर में 8 मीतर भाग लेगा 9 मीतर की रेस में ये इसको 1 मीटर से बीट करदेगा अब अगर examiner पूसता है कि अगर 900 मिटर की रेस हुई तो आप देखोगे कि 9 का 100 गुना अगर रेस 900 मिटर हुई तो 1 का 100 गुना ये इसको की race 100 meter की है 100 meter की race में क्या होगा 100 meter की race में तो जितेगा तो b ही ठीक जितेगा तो b ही क्योंकि इसकी speed तेज है तो अगर 9 meter की race होगी तो यह इसको 1 meter से बीट कر Bundesregierung अब 9 की जगे 100 है तो 9 unit की values होगा है तो 1 unit की values क्या होगी스터 conservative पार बार बार यूज़ करेंगे हम यह देखू A can beat B by 20 meter in a 100 meter raise, यानि कि A अगर जब तक 100 meter दोड़ेगा, तो B भाई तब तक 80 meter ही दोड़ पाएगा, इनकी speed का ratio हो गया 5 by 4, या same time में जो A distance travel करेंगे, उसका ratio हो गया 5 is to 4, If A decreases his speed by 20%, A ने अपनी speed को 20% घटा लिया, यानि कि 4 फिफ्थ कर ली, and B ने अपनी speed को increase कर लिया 20%, यानि कि इसने 6 by 5 कर ली, 6 by 5 times, तो इनकी नई speeds का क्या ratio हो गया, इनकी नई speeds का ratio हो गया, मेरे भाई, 5 is to 6, यानि कि इसकी speed है 6, तो इसकी speed है 5, यानि कि अगर ये 6 unit distance travel करेगा, उतनी दिर में 5 unit distance travel करेगा, अगर race हुई 6 meter की, तो जब ये race को खतम कर लेगा, तो ये 5 meter दोड़ पाएगा, ये इसको 1 meter से beat कर देगा, अगर race हुई 60 meter की, तो ये इसको 10 meter से beat कर देगा, वो क्या बोल र मेरी मेरी बात ध्यान से सुनू एक चोटी सी बात और बता दूं कि 100M की रेस में क्या वहिए या कई बच्छे यह देखेंगे कि 6 की जगह 100 आएगा या 5 की जगह 100 की जगह 100 आएगा कि अगर रेस 100 मीटर की है तो मैं 5 की जगह 100 बना उंच։ की जगह सो बना हूँ तो मेरे भाई एक बात बताओ जब रेस होती है तो क्या होता है एक तो है वीनर और एक है जो उसको हार गया मालो लूजर तो मालो 100 मीटर की रेस है तो रेस कब खतम होएगी हम अगर ये देखना चाह रहे हैं कि वही कौन कितने मीटर से देखा तो हम कब देखेंगे तब देखेंगे कि वीनर एंड पॉइंट पर पहुंच गया और लूजर जो है दस मीटर पीछे है तब देखेंगे या तब देखेंगे जब लूजर एंड पॉइंट पर पहुंच जब winner end point पर पहुंच गया, winner ने race कतम कर दी, तभी हम देख लेंगा, अचा भाई, तू 20 मिटर पीजे है, 20 मिटर से हरा दिया, तो जिसकी ज़्यादा स्पीड है, जो जीतेगा, उसकी जगए पूरी race की distance को रखा जाएगा, यह नहीं है, पांच की जगए, अगर आप पांच की जगए 100 रख दोगे, तो उसका मतलब क्या है, race तो है 100 मिटर की, पांच की जगए, पांच उनिट की value 100 है, तो 20, आप यह बो पागल कुत्ते ने काटा है, race 100 मिटर की और ही 120 मिटर भाग लिया, क्या माजरा का है भी के साथ, समस्के, clear है, तो यह नहीं है, एक बंदेगा, अब race के बाद से भगाते रहोगे, तो हम क्या करेंगे, जिसकी ज़्यादा speed है, जो ज़्यादा distance travel कर रहा है, उसकी जगए हम जब यह 100 मिटर भाग लेता है, तो यह कितना भागता ही, इसको कितने से हरा रहा है, आपको exactly 5 की value नहीं देखनी, क्योंकि यह पूस्ते ही कितने से हरा रहा है, यहाँ पर यही देख लिया कितने से हरा रहा है, एक unit से, 6 unit की value 100 है, एक unit की value क्या होईगी, 100 भटे 6, यानि की 16 16.66 B A को beat करता है B beats A by 16.66 meter बहुती आसान question है बहुती जल्दी आप निकाल सकते हो ठीक है मजा आ रहा है इने race of 1000 meter A can beat B by 100 meter 1000 meter की race A B को हरा सकता है 400 meter की race में B C को हरा सकता है तो अभी देख लेते हैं देखो अगर A 1000 meter भागता है तो B उतनी देर में भागता है जी 900 100 meter से हरा सकता है A B को और 400 meter की race में B C को 40 meter से हरा सकता है यानि कि 400 meter की race हो तो B जब race कतम करता है B जब 400 meter भागता है तो C 40 meter पिछे रह जाता है यानि कि 360 meter ही भाग पाता है रोगन इनकी स्पीड है रेशो और थो है और बीगिगी स्पीड का रिश ओ ठैने स्टू नई और इनकी स्पीड का रेशयो है चै़ार दभाई 40, 11,0 84 यह दिख रहा है आपको अहां दीखता हो रहा है उपर से एक चमका लगँ रहा है बोल्ड पिछ प्र आपको दीखता हो रहा है कि 10 है Happiness पर टो यहाँ पर अब हम क्या करेंगा अब हम Ratio को मर्ज करेंगे B की Speed को यहाँ पर 9 representation कर रहा है यहाँ पर 10 represent कर रहा है तो उपर वालों को 9 गुना, नीचे वालों को 10 गुना, तो उपर वालों को 9 गुना कर रहा हूं, 9 नीमे 81, 9 धाई 90, नीमे 90, 10 धाई 100, बहुत एजी तरिक्का है मर्ज करने का, रेशो में हमने सिखा है, clear है, तो अगर A की स्पीड 100 है, तो B की 90 है, तो C की 80, इनकी स्पीड का वो क्या बोल रहे हैं, इन रेस ओफ 500 मेटर, A विल बीट C भाई, 500 मेटर की रेस में A, C को कितनी दूरी से बीट करेगा, ठीक है, तो देखो A और C का कंपरिजन कर रहे हैं, तो आप यहीं पर रेशियो के अंदर ही कर दिया, अगरो, यह नहीं है कि दोन्नों को 500 मेटर भग कर देगा, 19 का पांच गुना 95 में, ओप्शन है, ठीक, क्लियर, नमज में आगई बात, आगे बढ़ जाएं इन एक किलोमेटर रेस, A, B, और C are three participants, A can give B a start of 50 मेटर, तो यहाँ पर इसने क्या बोला, A can give B a start of 50 मेटर, A, B को 50 मेटर और C को 69 मेटर आगे से सुरू करने दे सकता है, याने कि अगर A, B को 50 मेटर आगे से start करने देगा, तो वो बराबर टाइम पर ही पहुंचेंगे, यह मैं बोल रहता है, यहाँ पर कैन आएगा, जहाँ पर वो यह बोलेगा, इतने का start दे सकता तो याने कि जितनी देर में A, एक किलोमेटर की रेस हैं, जितनी देर में A, 1000 मेटर भाग रहा है, उतनी देर में B, 950 मेटर भाग सकता है वेचारा, और C, C को कितने का start दे सकता है, A, 69 मेटर का, तो उतनी देर में C, 69 मेटर कम भाग रहा है, तो 1000 में से 69 गए, 931, इतना ही ता स्टार्ट विच बीकन अलाव सी, बी सी को कितने का स्टार्ट दे सकता है, तो उसके लिए में बी और सी की स्पीड का रिश्यो चीए, या उनके दवारत कवर किया गए, डिस्टन्स का रिश्यो चीए, तो भी काट फैक्त है हिनको, जितनी धेर में 50 मीटर भागता है, उतनी धेर में 49 मीटर भागता है, यानि कि अगर 50 मीटर की रेस होई, अब देखो रेस चाहे कितनी भी बड़ी हो, जीते का तो भी ही, ये क्लियर है, तो अगर 50 मीटर की रेस होई, तो ये उसको 1 मीटर से बीट कर सकता है, या फिर ऐसे बो बहाई पकड़ लेगा तो अब यह बोल रहा है कि भाई दा स्टार्ट वीच भी के अरव तो कितमे स्टाक से एक किलोमिटर की रेश है इसपचास का कुतने गणा है मामला і nuggets using ऐक की सब्सक्राइब 50 का 20 मिटर स्टार्ट दे सकता हो, हजार मिटर की रेश में इस है clear यह बताओ A can beat B by 5 seconds in a 100 meter race if the speed of A is 5 meter per second then the speed of B is equal to what तो A B को 5 seconds से beat कर सकता है तो अब कि बारा पैसे तो नहीं कर पाओगे यह 100 meter भागता है तो वो नब 20 meter भागता है क्योंकि उसने time में बताई हैं चीजे तो हब हम अलग से लिखेंगे मैं आपको एक format सा बता देता हूँ जब यह से question होंके हम क्या करेंगे हम ऐसे कर लेंगे A और B इनका speed लिख लेंगे इनका time लिख लेंगे जिस भी चीज़ की ज़रूरत है सारी information एक tabular form में आ चाहिए A can beat B by 5 seconds in a 100 meter race okay जी speed of A is 5 meter per second A की speed 5 meter per second है तो A को कितना time लगेगा because यहाँ पर क्या कर रहे है कि यहाँ पर distance में beat कर रहे है time में beat कर रहे है सरी है तो time में beat कर रहे है तो हमें time निकालना पड़ेगा न यह इतना time लेता है तो यह इतना time लेता है A अगर B को 5 second बीट कर सकता है इसका मतलब किया है कौन ज wrapped time लेता है। जीता कोन यहापर A A ने B को blast किया तो B ज्यादा weight time लेता है जब distance की बात हो to ž जीतने वाला बंदा होता है वो ज्यादा distance cover कर सकता है लेकिन जब time की बात हो जो जीतने वाला बंदा है वो कम टाइम में रेस को खतम कर रहा है सिंपल सी बात common sense है ना तो यहाँ पर बी ज्यादा time ले रहा होगा एकी speed बता दी हां जी सर बता दी 5 meter per second तो एका time बताओ तो 100 meter की race को वो 20 second में कर देगा 100 बटे 5 हां जी सर यह अगर 20 second में कर रहा है तो 25 second में race को खतम कर रहा है 100 meter की को 100 बटे 25, 4 meter per second की speed है समझे में आगी बात clear है यहाँ पर इसने इनके time के बीच में relation बता दिया यह करता क्या है examiner speed, time, distance, तीन ही चीज़े है वेचारे के पास कभी distance के बीच में relation बता देगा तो आपको इन दोनों के बीच का relation बता लग जाता है कभी-कभी time के बीच में relation बता देगा यही इसका मामला है बचारे का clear है मजबूर ही है बचारे की बस गया है question कैसे बनाएगा अगर आप अच्छे से पढ़ लोगे अब सारे question करके आज आओगे यह बताओ श्यानती से किया आगरो question को कभी-भी question से डरना नहीं और एक और बात अगर आपसे question ना भी होएं तो आपने हिम्मत नहीं आरनी आप आज ही थोड़ी आपका paper है अभी आप वीडियो देख रहे हो अभी आपका paper है क्या नहीं paper में करने है न हाँ तो यहाँ पर नहीं होए तो क्या tension है चीखो repeat करो बार-बार repeat करो हमें तो उस दिन perform करना है उस दिन best होना चाहिए आज अगर हार भी गए तो क्या क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है अमरित पी कराए हुआ आपको कोई हरा नहीं सकता तो क्या दिक्कत नहीं है आज हमें question नहीं हुआ आज ज़्यादा time लोग रहा क्या दिक्कत है उसे improve करेंगे improve करने की हिम्मत है महनत करने की हिम्मत है that's it problem solved उस दिन कर लो गया बढ़िया मैनत करने का रस्ता आपको बता रखा है इन एक किलोमेटर रेस A beats B by 30 seconds A B को 30 seconds तक पीटता रहता है ऐसे एक किलोमेटर की रेस में and B beats C by 15 seconds if A beats C by 180 मेटर से लिए ची देखते हैं तो क्या है आपको मैं समझाता हूँ एक किलोमेटर की रेस है A के कितनी देर बाद आता है B A के 30 seconds बाद आता है B A जब पहुंच जाता है उसके 30 seconds बाद B पहुंचता है और B के कितनी देर बाद पहुंचता है C B beats C by 15 seconds A के comparison में C को मैं बोल रहा हूँ A के comparison में C जो है वो 45 seconds बाद पहुंच रहा है A के 30 सेगंड बाद B पहुंच रहा है और A के 45 सेगंड बाद C पहुंच रहा है क्योंकि B के 15 सेगंड बाद यह पहुंच रहा है A beats C by 180 मीटर और A जो है वो C को A जब पहुंच गया तो C को 45 सेगंड लगे और A जो है वो C को 180 मीटर से बीट कर रहा है इसका मतलब क्या है A, C को 180 मिटर से बीट कर रहा है इसका मतलब क्या है जब A ने रेस कतम की तो C उसके 180C मिटर पीछे था आप बोलोगे जी हाँ सर और जब A ने रेस कतम की तो C उसके 180C मिटर पीछे था एक चीज और जब A ने रेस कतम की तो C को 45 second लग गए थे जितने भी वो पिछे था उस distance को cover करने में यहनि C को 180 meter cover करने में 45 second लग गए थे तो C की speed आ जाएगी मरे भाई क्या आ जाएगी 180 बोटे 45 याने की 4 meter per second क्या है C की speed है अब आगे देखेंगे इसके according आगे solve करते हैं अगर C का time मिल गया तो आपको B का भी मिल जाएगा बता रखा है ना कि B के कितनी देर बाद C पहुंच रहा है या A के कितने देर बाद C पहुंच रहा है तो सब का मिल जाएगा जिस काई पूछा है बता दू तो C की speed अगर 4 meter per second है तो पूरी 1000 meter की race को खतम करने में वो कितना time ले रहा है तर वो ले रहा है 200 second है ठीक है अगर C 200 second ले रहा है तो A ने C को कितने second से बीट किया था तर 45 second से बीट किया था A 45 second पहले पहुंच गया था या बाद में वो जीत रहा है वो 45 second पहले पहुंच गया था तो 250 में से 45 घटा दो ठीक है ये ने 205 सेकंड लिये है रेस कतम करने में ठीक है जी आंसर क्या हो जाएगा ओप्शन बी ये देखता हूं ये 100 मीटर रेस टॉम रन्स एट स्पीड उफ 5 मीटर पर सेकंड इफ टॉम गिवस ए स्टार्ट ओफ 4 मीटर तो जैरी एंड स्टिल बीट सिंप बाइबाराज सेकंड सिच्वेशन को समझने इकोसिस करिएगा कि टॉम ने क्या किया ये टॉम है ये जैरी है टॉम ने जैरी को 4 मीटर का स्टार्ट दिया भाई 4 मीटर आगे से भाग ले फिर भी टॉम ने जैरी को जैरी यहीं पर पहुंच पाया था टॉम को नीचे कर लेते है जैरी यहीं पर पहुंच पाया था टॉम पहले पहुंच गया तो यहां पर दो उसने format में बता दी, इसको तो distance में बता दिया कि यहां पर जैरी ने कितना कम भागा और यहां पर time में बता दिया, ठीक है तो हमें इनकी actual speed और time उनसे deal करना पड़ेगा, situation को देखना पड़ेगा, इसका मतलब जैरी क्या है, जैरी पहुंचा तो है, यह निय speed और time को लिख लेंगे, distance वगरा, जिसकी भी जरूत पड़ेगी, तो tom की speed है 5 meter per second, तो कितना time लगा होगा tom को, tom की speed है 5 meter per second, तो 100 meter की race पूरी करने में, 100 बटे 5, 20 second लगे होंगे tom को, ठीक है, तो tom ने जैरी को कितने time से बीट किया है, tom ने जैरी को बीट किया है, 12 second से, जैरी जो है, वो 12 second बाद पहुंचा है, tom को 20 second लगे हैं, तो जैरी को 32 second लगे हैं, जैरी को 32 second लगे हैं, clear, उसके 12 second बाद पहुंचा है, tom रेस के अंदर 20 second तक था, बले ही, जैरी ने आगे से start किया, जैरी ने आगे से start किया, tom यहां कड़ा था, जैरी यहां था, दोनों इकठे भागे, तो tom पहले पहुंच गया, जैरी बाद में पहुंचा, tom ने 20 second तक रणिंग की, तो जैरी ने उसके 12 second बाद खतम की, तो जैरी ने 32 second तक रणिंग की, और जैरी ने कहां से कहां तक का distance cover क जैरी ने खतम तो यहां से यहां तक किया न, 32 second में, tom के 12 second बाद पहुंच तो गया है, clear है, तो tom ने तो 20 second रणिंग किया है, 100 मिटर का, जैरी को उसने 4 मिटर का start दे दिया था, तो यहां से यहां तक 96 मिटर दोड़ा है, जैरी, 32 second में 96 मिटर, तो 96 बटे 32, 3 मिटर पर सेकि ठीक है, जैरी की गती कितनी है वाई, 3 मिटर पर सेकिन, exactly ऐसा ही एक्वेशन एक्वेशन करवा दूँ, कैसा लगेगा आपको, जब आप खुद कर लेंगे, MTS में पूछा गया था, करो एक बार, देखता हूँ करते हो कि नहीं, इन्हें 200 मिटर वोक रेस, जाकिया वोक्स एट अन आवरेज स्पीड और 5 किलमेटर पर आर, C gives a start of 20 मिटर टू वीना, एक 200 मिटर की रेस है, आपको एक्वेशन में ऐसे डागराम बनाना ज़रूर ही नहीं है, मैं जब आपको पिचवेशन समझा रहा हूँ, यह जाकिया है भाई, वीना को कितने का start दे दिया, वीना को इसने start दे दिया, 20 मिटर का, कि 20 मिटर आगे से भाग ले, फिर उसके बाद यहाँ पर जाकिया पहुंच गई, वीना कितनी देर बाद पहुंची, वीना ने 18 सेकंड ज्यादा ले लिए, 18 सेकंड ज्यादा ले लिए जाकिया से, वीना ने यहाँ से यहाँ तक की दूरी कवर की, ठीक है, लेकिन जाकिया जाकिया 18 सेकंड बाद की पहले जाकिया पहुंच गई थी तब वीना कहीं रस्ते में थी तो आपको एक बात पता है कि जाकिया ने तो यहां से लेकर यहां तक पूरा 200 मिटर कवर किया जितनी देर में जाकिया ने 200 मिटर कवर किया है वीना ने 180 मिटर कवर करने में भी 18 तो जाकिया है वीरना है तो एक बंदे की स्पीड बताई होएगी तो देखो जाकिया की स्पीड बता जी जाकिया की स्पीड है फाइव गिलाम्टर पर आर तो पहले तो मुझे सेकिंड में निकलना पड़ेगा ना यहां पर चीजे सेकिंड में निकलना पड़ेगा इसकी तो 200 मीटर ये दोड़ी है 5 किलमेटर पर आर की स्पीड चे तो इसकी स्पीड को मैं मीटर पर सेकंड में कनवर्ट कर रहा हूं 5 बटे 18 से गुणा करके 25 अठे दोस्सो अठारा अठे 144 सेकंड लिये हैं इसने 144 सेकंड लिये हैं और वीना ने इससे 18 सेकंड ज्यादा लिये हैं तो वीना ने लिये हैं 162 सेकंड इससे 18 सेकंड ज्यादा लिये हैं और इससे 18 सेकंड ज्यादा लिये हैं और दूरी तैकी है सिरफ 180 मिटर अच्छा दूरी सिरफ 180 मिटर तैकी है इतनी देर में इतना ही भागी है वीना तो इसकी स्पीड क्या है average speed of वीना तो distance upon time कोई दिक्कत ही नहीं है distance upon time meter per second में हैं पूछ रहे हैं kilometer per hour में कर दो अठारा उटे पांच से गुना अठारा निम्मे नो दूनी पांच दूनी दो दूनी 4 kilometer per hour this is our answer option C ठीक है ठीक है आगे बढ़ूँ बताव A can beat B by 10 seconds and C by 20 seconds in a hundred meter race ठीक है जी if the ratio of speeds of A and B is 5 is to 4 find the ratio of speeds of B and C ठीक है जी बलते हैं A, B को 10 seconds से beat कर सकता है A, B, C तो यहाँ पर है जी इनका time 10 seconds से beat कर सकता है तो speed का ratio उसने दे दिया ना तो ठीक है भले speed से speed से continue कर सकते हैं A और B की speed का ratio क्या है A और B की speed का ratio 5 is to 4 C के बारे में उसने कुछ बताया नहीं है तो मैं कुछ लिखनी सकता है तो अगर speed का यह ratio है जब यह race दोड रहे हैं तो same distance दोड रहे हैं race को खतम करने में जी हाँ sir अगर speed का यह ratio है तो time का क्या ratio होईगा 10 का difference है लेकिन यहाँ पर तो एक का है तो चीजों को कर दे 10 गुणा 40 और 50 यह लो इनके actual time आ गए A अगर 40 second ले रहा है तो B 50 second ले रहा है अब तो आपको C का time भी पता लग जाएगा C कितना time ले रहा होगा A can beat B by 10 second A, B को 10 second से beat कर रहा है यानि कि B 10 second बाद आ रहा है और C को 20 second से beat कर रहा है यानि कि 60 second बाद आ रहा है इनके time का ratio मिल गया हां जी तो इनकी speed का ratio भी मिल जाएगा when the ratio of speed of B and C B और C का time का क्या ratio है सर 5 is to 6 तो speed का क्या ratio होएगा 6 is to 5 options ठीक है clear है आगे बढ़ू the speed of A is 20 meter more than that of B and the speed of B is 25% more than that of C तो यानि कि सब की speed मिल जाएगी A can beat speed मिल गई तो distance मिल जाएगा इसमें तो कुछ कास आई नहीं speed of A is 20% more than that of B वगर B की speed 5 है तो A की speed चे है speed of B is 25% more than C यानि कि इसकी speed 4 है तो इसकी 5 है इसकी 4 है तो इसकी 5 है तो यह इनकी speed का ratio है ओके A can beat C by D meters इन से 100 meter race A is O है वो C को D meter से beat कर रहा है जाए 100 meter की race में तो देखो भाई यही इनकी speed का ratio है यही इनके दवारा travel किया गए distance का ratio है same time में अगर वो पूचते हैं कि कौन किसको कितने distance से beat कर रहा है इसका मतलब क्या होता है जब वो भाग गये तो same time में कौन कितने दूर गया या कौन कितने दूर गया यह पूच रहे हैं कि A जो है वो C को 6 meter की race हुई तो A तो 6 meter दोड लेगा सी जो है 40 मीटर दोड़ पाएगा दो मीटर से बीट करतेगा 7 मीटर की रेस में यह बोल रहा है रेस 600 मीटर की है स्वो गुना इसको 200 मीटर से बीट करतेगा clear है 200 मीटर से बीट करतेगा simple है simple है यह बताओ मैं यह अजूम करता हूँ हरे question को solve करना start करने से पहले या आपने मेरे से पहले उसको solve कर लिया होगा ठीक है solve कर लिया सुमन कें गिव भुवन a start of 20 meter in a 100 meter race to do a favor सुमन उसको इतने का वो दे सकती है क्या वह बलते है start इसका अमजलब जितनी देर में सुमन जो है वो 100 meter दोड़ेगी उतनी देर में भुवन जो है वो सी meter दोड़ सकता है ठीक है इनके speed का ratio है distance का ratio है दोनों चीजों का ratio है to do a favor to भुवन if सुमन starts from 120 meter behind a starting line in a 100 meter race then एक favor करने के लिए सुमन ने क्या किया सुमन ने 20 meter पीछे से start किया 20 meter पीछे से तो जब ऐसा होता है कि कोई बंदा कुछ meter पीछे से start कर रहा होता है तो हमें पता नहीं होता कौन सा जीतेगा तो एक बार करके देखना होता है ये race कतम करेगा तो ये कहां पर होगा ये race कतम करेगा तो ये कहां पर होगा अगर जरूरत पड़े तो अब बोलोगे जरी इसकी स्पीड तो ज्यादा है पट यार वहाँ पर उसे डिस्टन्स ज्यादा ट्रैवल करवा दिया ना बचारों ने तो इनकी स्पीड का क्या रिश्यो इनकी स्पीड का रिश्यो है यह फिर हम ऐसे बोल सकते हैं जब यह 5 मिटर पूरे करेगी तब तक यह 4 मिटर ही पूरे करेगा तो यह इसको एक मिटर से बीट कर देगी पांच मिटर की रेश में तो जब यह 120 मिटर दोड़ेगी जबी 120 मिटर दोड़ेगी तो 5 का 5 का कितने गुना है ये 12 गुना तो 1 का 24 गुना 24 मिटर से बीट कर देगी नहीं ऐसे मत करना एक तो ये गलती कर सकते हैं क्योंकि इसको 120 मिटर दोड़ना है और इसको कितना दोड़ना है इसको 120 मिटर दोड़ना है रेस 100 मिटर की थी रेस थी 100 मिटर की लेकिन सुमन हवा में आ गी ये भुवन ही आपर खड़ा है सुमन बोल रहे हैं मैं तो 20 मिटर पीछे से start करूँगी मेरे को underestimate मत कर तो सुमन को भागना है 120 मिटर और भुवन को भागना है 100 मिटर तो मैं देखूंगा कि जितनी देर में ये 120 मिटर भाग सकती है उतनी देर में ये कितना भागेगा तो 5 का 24 गुना और 4 का 24 गुना कितना होता है चानवे तो ये रेज कतम होने से 4 मिटर पहले होगा तो ये इसको 4 मिटर से बीट करेगी ना कि 24 मिटर से सुमन बीट्स पुवन पाई 4 मिटर अगर यहीं पर यह 20 की वजाए 40 मिटर पीछे से भागती अगर यह 20 की वजाए यह ज्यादा हवा में आ जाती यह 40 मिटर पीछे से भागती तो क्या होता इसको 140 मिटर पूरा करना होता तो जितनी देर में ये 140 मेटर पूरा करेगी कितना गुणा ही है 28 गुणा हो गया उतनी देर में ये कितना कर लेगा ये 28 20 और 57 का डबल 112 मेटर ये 112 मेटर तो आप आप बोलोगे इसने इसको भिक्ट कर दिया नहीं ये 112 मेटर क्यों दोड़ेगा मैक्सिमम देखो इसने मैक्सिमम 140 मेटर दोड़ना है रेस कतम हो जाएगी फिर रेस्ट करेंगे इसने सिरफ 100 मेटर दोड़ना है ये ज्यादा जोड़ गया इसने 140 मेटर दोड़ना तब तक ये 100 से ज्यादा दोड़ गया है अब की बार हमने ये चेक करना था अब की बार हमने ये चेक करना था ठीक है कि जितनी देर में ये 100 मिटर भाग रहा है भाई साब 2500 के 100 उतनी देर में ये कितना भाग पाती है तो गुणा में 25, 25, 25, 125 ये 125 ही भाग पाती है ये इसको टोटर 140 भाग नहीं यह 125 ही भाग पाती है यानि कि 15 मिटर पीछे रह जाती है तो अगर रेस अगर यह 40 मिटर पीछे से start करती तो यह 15 मिटर से मार खा जाती है ज़्याद और अवर को नविडेंस दिखाती है तो अभी तो बच गए भी इस मिटर पीछे से start तो समझ गए इस टाइप के question a can beat b by 5 seconds in a 100 meter race if the difference of speeds of a and b is 1 meter per second find the speed of a तो option use कर लो यह फिर बिलकुल basic method 100 meter की race है ठीक है a की speed को ने क्या बता है if the difference of speeds a beat कर सकता है a can beat b by 5 seconds a की speed तेज है तो b की speed को मैंने x माल लिया a की speed को x plus 1 माल लो 1 meter का फरक है तो 100 meter distance अगर हम x की speed से करें और 100 meter अगर हम x plus 1 की speed से करें ठीक है कम speed से करेंगे तो ज़्यादा time लगएगा time के बिच में 5 seconds का फरक है आप इसको solve करोगे x की value आजाएगी लेकिन आपको कुछ द्याना आया जब मैंने यह लिखा यह रहाएसे question तो in question के लिए तो मैंने आपको एक formula बता रखा है कि जब same distance को अलग-अलग speed से किया जाए एक बार s1 speed से किया गया एक बार s2 speed से किया गया यहाँ पर अलग time लगा यहाँ पर अलग time लगा क्योंकि same distance को अलग-अलग speed से किया तो time के बीच का फरक delta t speed के बीच का फरक delta s यहाँ पर तो वो condition भी satisfy हो रही है दोनों बंदों ने 100 meter भागा उन दोनों की speed के बीच में तो 1 meter per second का फरक है time के बीच में 5 second का फरक है आप ऐसे भी मान सकते हो कि B की speed के comparison में अगर किसी ने अपनी speed एक meter per second ज्यादा रखी तो उसको time 5 second कम लगेगा speed बढ़ा ली तो time कम लगेगा तो वही तो situation हैं दो situation दी जाती है दोनों की speed के बीच में plus minus में relation दी जाती है दौनों के time के बीच में plus minus में relation दी जाती है इसके लिए formula बताया है कि D is equal to तो यह formula मैंने इसलिए बताया था क्यों यार यह kई जगे use होने लगा वोटन स्ट्रीम में भी यूज होने लगा वहाँ पर भी एस एक्वेशन पूछे जाने लगे और रेसिस के अंदर भी यूज होने लगा तो जब जो चीज जरूरी हो जाती है जिसके ना करने से हमें नुकसान हो जाएगा वो चीज फिर मा आपको बताता हूँ मा फ्रालतूई चीज नहीं रटवाता है तो करें फिर यहां पर distraction कितना है डिस्टनस आजी 1 बंदे की स्पीड B की स्पीड मैं ने मान ली B और A की स्पीड मैं ने मान ली V प्लस बन B क्लियर रहे तो B की स्पीड B A की स्पीड B प्लस बन A की speed एक ज्यादा है divided by one speed के 20 का फरक into delta t time के 20 का फरक अब यह पता लग जाएगा तो 5 से इसको गटूंगा 20 पर अब 20 को ऐसे दो हिस्सों में तोड़ना है जिनमें एक का फरक हो तो 4 पंजे 20 बहुत ही easy है यह 4 है यह 5 है यहने की b की speed 4 है a की speed 5 है क्या पूछ रहे है find the speed of a that is 5 meter per second तो basic की बजाए इस तरीके से करेंगे तो easy आएगा clear है formula revise हो गया यह बताओ a is twice faster than b okay a can beat b by 10 seconds in a 100 meter race find the speed of a बोती simple है 10 seconds से beat कर रहा है इसका मतलब यह 10 seconds में कर रहा होगा उदर यह इसको इसकी speed 10 meter per second आजाएगी देखो a और b की speed का ratio क्या है a और b की speed का ratio है two is to one इनके time का ratio क्या होगा time का ratio होगा one is to two a अगर एक unit time लेगा तो b जो हो दो unit time लेगा रहे इसको खतम करने में ठीक है यह बोल रहा है इनके time के बीच में difference 10 seconds का है हमारे ही जाब जेता है एक second का है तो 10 गुना क्रोची जोगो 10 और 20 यानि कि a अगर 10 seconds में race खतम कर रहा है तो वो 20 seconds में कर रहा है किसना पूछी है a की speed तो 10 seconds में अगर 100 meter की race को कोई खतम कर रहा है तो 100 अबटे 10 10 meter per second b की speed पूछता थो 5 meter per second clear होती ही इसी है मैंने त्रह त्रह के question लिए ताकि आपकी सारी practice हो साए है हम course के अंदर एक बार ऐसा कर रहा है ना कि एक बार ये course करने के बाद आप इसी को repeat करते रहो आपको एक भी question कहीं से ना लेना पड़े simple सी बात है और साथ के साथ ये भी है कि हम सिरफ relevant पड़े और इतना ज्यादा ना पड़े कि हम बुड़े हो जाए है जरूरत से ज्यादा भी हम नहीं पढ़ रहे इतने की जरूरत है आपको और इसी को repeat करना है बार बार if you want to make sure की जोब लगे उक्के के सारे जोब नहीं लगेगी effort डालने पड़ेंगे three athletes और आपको एक बात बता दू कि जितनी जोब की तियारी करने में जितने effort लगते हैं उतने effort या उससे ज्याद effort मैं regular लगाता रहता हूं हर teacher लगाता रहता है तो आप ये भी सोचा करो कि भई मैनत करने का दिलना कर रहा हूं कि बुदेश सर्थ तो अभी भी करी रहे है ठीक है जोब लगी थी जोब नहीं लिए एंबी कैट में बढ़िया स्कोर आया एंब यह नहीं कि वहां पर स्टेवल करियर होते है लेकिन अपने passion को follow करना था वहां के comparison में तो unstable है ना करियर महनत करते रहते हैं कि भी stability बनाने के लिए महनत नहीं तो भी गवर्मेंट जो तो लगा था कि ठीक है जोब लेने के बाद पहले 6 महीने अच्छा अच्छा ही लगा था कि अरे मज़े आ गए इतने रिलेक्स हैं किसी कोई भी पूछ रहा है कि तुम क्या कर रहे हो कि ऐसे ऐसे गौर्मेंट जोब में हो तो अरे बहुत बढ़िया यह तो मैंने तो सोचा आठ महीने के बाद मैं यही सोचने लगा कि कास में पढ़ा रहा हुता है तो इसलिए फिर से वापिस पैसन तो अब भी उतनी महनत करता रहता हूं जितनी गवर्मेंट जोब की प्रिप्रेशन में केंडिडेट करते हैं उससे ज्यादा ही करता रहता हूं तो महनत से मत इनकी स्पीड का यह रेशियो है तो अगर इनकी स्पीड का यह रेशियो है तो इनके डिस्टन्स का भी यही रेशियो होगा यह जितनी देर में 16 मिटर भागेगा उतनी देर में यह 15 मिटर यह 14 मिटर वह यह बोल रहे हैं कि भाई 4 किलोमेटर की रेश है जो वीनर रेश को खतम कर लेगा तो second और third वाले के बीच में कितने का difference है अगर race 16 km की हो या फिर 16 unit की हो इन दोनों के बीच में एक का फरक होएगा यहाँ पर race 16 के comparison में कितने की है 4 km की है तो 4 km को मीटर में बतल रहा हूं 16 unit की value है 4000 तो एक unit की value होगी 4000 वटे 16 4 से 4 पर गया 4 से 25 पर गया एक unit की value 200 है तो second और third वाले अच्छाए 11 है second और third वाले के बीच में 4 unit का फरक है यान कि 200 into 4 ठीक है 1000 1000 का फरक होगी clear ऐसी तो वैसे ही कर लेते है मैं अब तो ऐसी values होती तो मैं divide ही नहीं करता अगर 16 की value 4000 है तो इस च्यार जो है इसका one fourth है 16 का one fourth है 4000 का one fourth हजार clear है एक्जाम मैं पुछा गया question in a race of 1000 meter A beats B by 500 meter okay while in another race of 3000 meter C beats D by 400 meter A ने B को beat किया है 1000 meter की race थी जितनी देर में A 1000 meter दोड़ा उतनी देर में B 850 meter दोड़ पाया इससे 1500 meter कम ठीक है एक दूसरी race थी meanwhile C और D की 3000 meter की race थी तो जितनी देर में C ने 3000 meter दोड़ा उतनी देर में D ने 2600 meter ही दोड़ा इनके distances का ratio या फिर यूं कहें इनकी speed का ratio आ गया ठीक speed of B is equal to that of C speed of B is equal to that of T B और D की speed बराबर है यानि की B और D की speed बराबर है क्यों ना इनकी speed को बराबर किया जाए ठीक है काटा पीटी start कर दें पांच से काटूँगा तो 17 पर 5 से काटूँगा तो 20 पर यानकी 0 मैं by default मन में ही काट चुका हूँ 2 0 मैं मन में काट चुका हूँ 2 से काटूँगा तो 13 पर 2 से काटूँगा तो 15 यहां पर examiner ने बोलाए कि B और D की speed same है यह सिरफ इनकी speed का ratio है A और B का ratio अलग है C और D का ratio अलग है यह अलग race से लिया गया यह अलग race से लिया गया यहां पर बीच में ऐसे मतलगा देना ठीक है बहुत बुरी तरह के पिटाई कर दूँगा ठीक है तो B और D को same करना है तो मैं क्या करूँगा इस ratio को मैं multiply कर दू आप कह रहे हों तो कर देते हैं 260 ratio तेरा साथ एक्याण में 9, 13 एकम 13 और 9, 22, 21 यह तो definitely 221 यह आएगा ratio 17 इंटू 15, 17, 55, 8, 17, 17 और 8, 15, यह ratio है जिए A, B, C का और D का, clear, क्या पूज़ रहो assume that A, B, C, D run with uniform speed in all the events वो A की speed से भागते हैं सारे events में ठीक है भाई if A and C participate in the race of 600, 6000 meter अगर A और C किसी race में participate करेंगे 6000 meter के में तो देखो A जब 260 meter भागता है तो यह 255 meter भागता है तो यह 5 meter का गयप रहता है इनमें अगर race 260 meter के हो अब यह बोल रहे हैं कि इस 260 की जगा है 6000 है एक बात तो clear है A, C को हराएगा तो यह कभी कभी क्या करेंगे A beats C, यह बोलेंगे C beats A, यह तो नहीं हो सकता भाई, C beats A, यह भी नहीं हो सकता कभी कभी क्या होएगा तीन option यहीं पर कड़ जाएंगे हमें बता A रहेगा ठीक, अब तो दो option है A beats C, A beats C, अब फरक पड़ता है कि कितने से रहेगा अगर 260 unit की value 6000 है, race 6000 की है, एक unit की value है 6000 बटे 260, हमें निकालने हैं 5 unit की value, ठीक है इसका मतलब disometer तो नहीं आ सकता, by integer में नहीं आ सकता, point में value आईगी इसका मतलब option is the answer ठीक है, आपको solve करने की जरूँत नहीं है, actual exam का equation है, ऐसे ही आप कर सकते हूँ पानी पे लूँ, तब तक आप इस question को करो, वीडियो को भी ना pause किये कर सकते हो, क्योंकि मैं श्यानती से पानी प्यूँगा आराम से बैठके, राजा की तरह पानी पेंगे झाल झाल हां जी, कर पाएगे नहीं को question थोड़ा typical है, अगर आप नहीं भी कर पाएगे तो दिल चोटा करने की जरूँत नहीं है मैं ऐसा तरीका बताऊँगा कि आप जल्दी कर पाओगे अब जल्दी कर सकते हो, अगर आप एक नजरिये से इसको देख़ो तो, देख पाओ तो इसलिए बताता हूँ इने रेस ओफ 1000 मेटर, A beats B by 100 मेटर और 10 सेकेंद्स इसका क्या मतलब है, कि जितनी देर में A जो है, वो 1000 मेटर दोड़ जाता है उतनी देर में B जो है, वो 900 मेटर जोड़ फाइख, एक तो यह मतलब है? कि वो 100 मेटर पीछे रह जाता है और एक दूसरा मतलब यह है कि जो यह 100 मीटर पीछे रहा गया न भी इसको वो 100 मीटर डिस्टेंस कवर करने में 10 सेगंड लगते हैं यानि कि 10 मीटर पर सेकंड की गती से दोड रहा है 10 मीटर पर सेकंड की गती से दोड रहा है clear है इसको 100 meter cover करने में 10 second लग जाते हैं 100 meter पीछे रह गया दा और 10 second बाद आया 100 meter cover करने में 10 second लग ठीक है clear if they start a race of 1000 meter simultaneously from the और द्यान से समझ येगा मैं तर बता हूँ वा बहुत ही short अठट से समझ ना पड़े if they start a race of 1000 meter simultaneously from the same point and b gets injured after running 50 meter less than the less than half the race be injured हो गया अद्धी race कब होएगी 500 meter per 500 meter से 50 meter पहले यानि कि सड़े 400 meter exam में पूछा गया question अगर ये लगे कि पटपटा है exam में पूछा गया and due to which his speed gets halved then by how much time will a beat b यहाँ पर मैं दो situation करता हूँ माल लो b को injury होती ही नहीं b ठीक ठाक रहता यहाँ से a भागता b भागता b को injury नहीं होती b बहुती healthy रहता तो बताओ a b को कितनी देर से beat कर देता a b को beat कर देता 10 second से जब दोनों ठीक ठाक होते हैं तो कितनी देर से beat कर देता है 10 second से अगर ये ठीक ठाक भी रहे अगर यह अपनी normal speed से race को पूरा कर दे तो यह 10 second पिछे पहुंचेगा 10 second से हार जाता है इसको 10 second ज्यादा लग जाते है race पूरा करने में एक एक comparison नॉर्मल speed से भाग गए तो इसको 10 second ज्यादा लग जाते हैं अब मैं B की ही 2 situation को compare कर रहा हूँ एक तो situation है यह B ठीक ठाक है एक है कि B 4500 मीटर तक ठीक ठाक भागा और बाकी के 550 मीटर B की हालत खराब होगी अदी speed से भागा तो लिए रहे B की ही 2 situation को मैं compare कर रहा हूँ E B यहाँ पर पूरी race में ठीक ठाक नहीं रहा B यहाँ पर ठीक ठाक रहा पूरी तो सुनो मैं सिर्फ इतना देखना चाह रहा हूँ कि जब B ठीक ठा उसके comparison में कितनी late हुआ B जब ठीक ठा उसके comparison में कितनी late हुआ तो देखो B यहाँ से यहाँ तक तो ठीक ठाक ठाक ठाना पहले वाली स्पीड से भाग रहा होगा यहाँ से यहाँ तक जाने में खुद के comparison में तो B लेट नहीं हुआ होगा आप बोलोगें जी नहीं सिर्फ पहले जितने time में जाता था उतने time में जा रहा है B को अगर ज्यादा time लगा है healthy B के comparison में बिमार B को अगर ज्यादा time लगा है वो यहाँ से यहाँ तक का distance है उसकी speed कितनी होगी तो उसकी speed अद्धी होगी चोट लगने के कान तो normally इसको अगर speed अद्धी हो गई तो time double लिया होगा तो इस distance को cover करने में normally वो कितना time लेता सर वो normally 10 meter per second की speed से दोड़ता है तो normally अगर वो 10 meter per second की speed से दोड़ता है तो normally वो 55 second लेता है सर normally वो यहाँ से यहाँ तक जाने में 55 second लेता लेकिन आज वो यहाँ से यहाँ तक जाने में 55 का double 110 second लेगा वो 55 second लेट हो जाएगा खुद से वो खुद ठीक होता उससे खुद से वो 55 सेगंद लेट लेट ठीक है तो देखो हुआ क्या कि A कुछ टाइम में रेς को पूरा करता है A मालो T टाइम में रेस को पूरा करता है तो जब A जब ठीक ठाको healthy हो B जब healthy हो तो वो T plus 10 second लेता है लेकिन अब की बार क्या हुआ B बिमार है जब B healthy था उसने उससे 55 second ज्यादा लिए मैं फिर से समझा दूँगा 10 समत लो यहां से यहां तक B ठीक ठाक था तो मैं यह देखना चाहरा हूँ मैं B का time A के comparison में मैं बिल्कुल भी नहीं देखना चाहरा हूँ मैं B के comparison में देखना चाहरा हूँ कि B जब ठीक ठाक होता है और B जब यहां पर बिमार हो गया तो उनके time में कितने का फरक आया तो यह distance तो B ने ठीक ठाक speed से ही cover किया तो यहां पर तो वो late नहीं वाओगा यहां पर 550 मिटर नॉर्मली 55 सेकंड में करता है लेकिन उसकी speed आद्दी होगी तो double time लगा होगा तो जितना time वो पहले लेता था उतना ही और एक्षा लग गया होगा तो खुद के comparison में यह 55 सेकंड लेट लिया है उसने time व्याने कि T प्लस 65 सेकंड में रेस की है उसने यह तो भाहिया 30 सेकंड में करता है नॉर्मली वो B को बीट कर देता है 10 सेकंड बाद करता है नॉर्मली भी रेस को उससे लेकिन B बिमार हो गया तो B खुद जितने time में करता था उससे 55 सेकंड और 30 में कर रहा है तो पहले ही 10 सेकंड से आर हा था अब 55 सेकंड और लेट हो गया B तो total 65 सेकंड से हाई गए total 65 से आर से clear है यह बात समwij में का खायए बात clear है यह किस तरह का question है कि मालनो एक बंदा है A एक बंदा है B तो बंदा A है यह office में जो बंदा B है वो 10 मिनट लेट आता है ओफिस में महालो ओफिस 9 बजे है तो ये 9-10 पर आता है रोज लेकिन एक बार क्या हुआ बीच में जाम लग गया तो जितना टाइम ये लेता है नूर्मली उससे 30 मिनट ज्यादा लेकर आया तो ये पहले ही 10 मिनट लेट होता था उस बंदे से अब जाम लग गया तो 30 मिनट और लेट हो गया तो यानि कि पहले वाले बंदे के 40 मिनट बाद आएगा वही सिंपल है जो B था वो नॉर्मली 10 सेकिंड ज्यादा लेता था अब पैर में चोट लग गई तो वो खुद इतना टाइम लेता था उससे 55 सेकिंड और लेगा पहले वाले के कंपरिजन में तो 60 सेकिंड लेट हो गया तो B को B से ही कंपेर गरना है ना कि A से तो फाइदे में रहो गया तो बता वही इस क्वेशन को अब मेंट ली कर सकते होगी नहीं ठीक है ठीक है बहुती जबरदस्त बहुती श्यांदार क्वेशन पहले पूछा गया था 2001 के अंदर कैट में फिर 2016 में CGL के टीर टू में और फिर एक बार CDS में पूछा गया था तो आप देख सकते हो कहां कहां पर खोजबीन करके आपके लिए क्वेशन लाए गये है ठीक है जितने भी रिलेवेंट एक भी मैंने जगहनी सोड़ी जहां से आपके लिए रिलेवेंट क्वेशन उठाए जा सकते हैं डिट्टो वो क्वेशन जो आपके एक्वेशाम में आएंगे अब आपको कहीं कहीं पर भटकना नहीं है बस इसी को करते रहना है तो अब इस क्वेशन को ध्यान से समझियेगा अगर हम इसको ठीक नजरीजे से देखें बहुत ही आसानी से कर सकते हैं without any calculation कर सकते हैं बहुत ही प्यार से समझाऊंगा और आपको बहुत ही प्यार से समझना है ठीक प्यार से समझने की जरूरत है इस क्वेशन में ए जब रेस को फिनिस करता है तो वो बी से बारा मिटर आगे है और वो सी से अठारा मिटर आगे है सी से अठारा मिटर आगे है यह डिस्टन्स बारा है तो यह डिस्टन्स च्छै यूनिट है सी से अठारा मिटर आगे है वाइल रनर बी फिनिस एट मिटर एहड ओफ रनर सी रनर बी जो है वो सी से एट मिटर एहड है आप यहाँ पर बोलोगे सर यहाँ पर तो B जो हो सी से 6 मिटर है अभी रेस कतम नहीं हुए है ठीक है पिक्चर अभी बाकि है मेरे दोस्त अभी B जब यहाँ पर जाएगा देखो अभी B भागी रहा है ए तो पहुंच गया है सबसे पहले मेरी तरह अभी बाकि के 12 मिटर और कवर करेगा अभी यह रेस में है अब मेरी बात को ध्यान से सुनो वह पूरी रेस के अंदर 8 मिटर से बीट कर रहा है सी को यानि कि B जब यहाँ पर पहुंचेगा तो C जो है वह 8 मिटर पीछे और मैं बहुत ही प्यार से दो या तीन बार समझाओंगा क्योंकि यह थोड़ी सी टेक्निकल सी चीज है समझ में थोड़ी सी दो तीन बार रिपीट करने के बाद यह आएगी तो अटेंटिव रहागा तो C इससे 8 मिटर पीछे रहेगा तो पूरी रेस के अंदर हमें पता नही रेस कहां पर स्टार्ट हुई है लेकिन पूरी रेस के अंदर B जो है C को 8 मिटर से बीट कर देगा तो फिलहाल B ने C को कितने की लीड दे रखी है कितना आगे है भी तर 6 मिटर अगे है तो जो बाकी की रेस है टो टो तो 8 मिटर आगे होता है तो बाकी की रेस के अंदर जो 2 meter का gap और देगा अभी gap 6 meter का है जब यह दोनों बाकी की race दोड़ेंगे तो 2 meter का gap और देगा यानि कि gap कोई कब देता है जब कोई उतने meter ज्यादा जल्दी दोड़ जाता है मैं किसी को 5 meter का gap दूँगा यानि कि मैं उसे 5 meter ज्यादा दोड़ गया उसी time में 10 meter मैंने किसी को पीछे छोड़ दिया यानि कि मैं उसी time में उसे 10 meter ज्यादा दोड़ गया कितने की भी race हो वो जितना दोड़ा मैं उसे 10 ज्यादा दोड़ गया वस ठीक है तो B ने C खो 6 meter का gap दे रखा है total तो 8 meter का gap देगा तो 2 meter का gap और देना जरूरी है और देना बाकी है यनकि B जब 12 meter भागेगा न B जितनी देर में 12 meter भागेगा उतनी देर में C जो है C 10 meter ही भाग पाएगा B की race कितनी बची है B की race तो सर 12 meter बची है अगर माल लो ध्यान से सुनो C यहाँ पर है B यहाँ पर है दोनों में 6 meter का gap है अगर B 12 meter भाग दे और C भी 12 meter भाग दे तो इनके बीचे में तो 6 meter काई gap maintain रह गया आप बोलोगे जी हाँ सर 6 meter काई gap रह गया वो भी 12 भाग दे वो भी 12 भाग दे लेकिन 6 meter का थोड़ी maintain रहा है 8 meter का हुआ है यानि कि उसने जब 12 meter भागे उतनी देर में यह 10 meter भाग पाया तो यह 6 meter उलड़ी पीछे है 2 meter और पीछे हो जाएगा 8 meter पीछे हो जाएगा तो B वहाँ पर पहुंच चुगा होगा यह 8 meter पीछे होगा तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ अब तक 6 meter का gap है क्योंकि race पूरी नहीं हुई है race इतनी हुई है अभी race बाकी है इतनी race में उसने 6 meter का gap डाल दिया टोटल 8 meter का डालता है तो बाकी का distance अब यह B दोड़ेगा तो 2 meter का gap और डाल देगा gap डाले का मतलब यह है कि जितना यह distance travel करेगा दूसरा बंदा उतनी टाइम में उसे 2 meter कम कवर कर पाए याने कि जितनी देर में 12 meter कवर कर लेगा उतनी देर में वो 10 meter भाग पाएगा तो 6 meter तो बेचारा पहले पिछे ता 2 meter और पिछे हो जाए 8 meter पिछे हो जाए 8 meter हमने पिछे करना है डिटेल में बता दी है अब इसको उपर आपने सोचना है जो मैंने बाते बोली है बाड़-बार उनको सुनना है और शोचना है अगर नहीं समझे तो जितनी देर मेंломर बारा मीटर भागता है इतनी देर में सिजो हो 10 meter भागता है तो यहाँ पर इस ने इसको कितने आग तो यानि सोरी आठ कर दूँ इस गैप को दो चुक के आठ चाहर गुना तो बारा चुक के अड़तालीस दस चुक के चालीस यानि की अड़तालीस मीटर की रेस में ये इसको आठ मीटर का गैप देदेगा और ये इसको आठ मीटर का गैप देदेता है यानि कि पूरी रेस कित दिलवा दिया आपने से ज्यादा दोड़ा दिया सम का गैप दिलवारे हो यानी कि रेस से कम दूड़ा ए तो देखो मैंने क्या किया एक दो तीसरी स्टेप में आइशर अलागि यहीं पर आंसर है 244 बार चुकरता लिश्टिक दूसरी स्टेप में लेकिन अगर आप सोच पा होते हैं यह दो जार एक में डिट्टो क्वेस्टन पुछा गया सेम लेंग्वेज सब कुछ सेम यहीं क्वेस्टन चैट के अंदर पिर 2016 never और 2015 में CDS के अंदर यहीं क्वेस्टन पुछा गया वहीं कंसेप्ट है तो आप ऐसा ही कंसेप्ट करना चाहोगे एक और क्वेशन करना चाहोगे ना इसी कंसेप्ट का तो यह करो इसको पर खुद दिमाग लगा वह ही चीज़ सोचो इनने रेस A, B and C take part A beats B by 30 meter B beats C by 20 meter and A beats C by 48 meter तो यह रेस हुई कि A जो है इसने B को कितने meter से A beats B by 30 meter A जब रेस खतम कर रहा था तो B उससे 30 meter पीछे था और A जब रेस कर रहा था तो C जो है उससे 48 meter पीछे था यहनि कि A ने यहाँ पर पहुँचा तो B 30 meter पीछे C 48 meter पीछे यहनि कि B के 18 meter पीछे था C ठीक और B C को कितने meter से beat कर सकता है B C को beat करता है 20 meter से जाने कि जब race कतम होती है को B जो हो C से 20 meter आगके रहता है जा फिर हम बोल सकते है C जो हो 20 meter पीछे मिलता है तो देखो पूरी race के अंदर B C को 20 meter का gap देदेगा पुलगे जी हाँ लेकिन अभी भी यहां तक आया है उसने C को 18 तोटल देना है 20 मिटर का यानि ये बची हुई रेस है ना इसके अंदर पी, सी को 2 मिटर का और गैप देगा जब ये पूरी रेस को खतम करेगा तब तक 2 मिटर का गैप और दे चुका यानि कि वही क्वेशन, वही कंसेप्ट जो लास्ट क्वेशन में किया है तो 30 मिटर की रेस में 20 मिटर का गैप दे देता है लेकिन पूरी रेस में 20 को 20 मिटर का गैप दे पा रहा है यानि कि race actual में इस से दसकुना है पूरी race मेरे भाई साब 300 मेटर की है पूरी race 300 मेटर की है तब यह इसको 20 मेटर का gap दे पाएगा तो पहली statement क्या है the length of the race is 300 मेटर बहुत ही बढ़िया ठीक अगली statement ठीक है कि नहीं the speeds of a, b and c are in this ratio a, b and c की speed का ratio निकालना है तो इनके distance का ratio निकाल लेंगे इसली निकाल लेंगे कोई दिक्कती नहीं पूरी race कितनी है भाई पूरी race 300 मेटर है अब तो सब कुछ है न आपके सामने पूरी race 300 मेटर है जितनी देर में a 300 मेटर भागेगा उतनी देर में 20 20 jeo 270 मीटरी भाग पाएगा इसे 30 मीटर पिछे रहेगा अब बोलो गाँख सर टीक है और उतनी देर में c कितना भाग पाएगा 270 से भी 18 घड़ादो कि वजएगा 250 मीटरी भाग पाएगा जितनी देर में 300 मेट वागता है उतनी देर में यह इतना भागता है उतनी दिर में इतना भागता है same time में दिश्टन्स का रिशियो separately speed इस होएगा speed का रिशियो क्या है काटो किसी से कटेंगे 64-24 muchaden anotheralal jar 42-45-50 42-45-50 vive2 ठीक यह भी ठीक है दोनों स्टेटमेन्ट ठीक है बोटso ओ, option C, खीक है, clear, आगे बढ़ू, बताओ, लास्ट क्वेशन है इस वीडियो का, और बाकी क्वेशन से हा, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल क्वेशन है, बस वैसे ही ले लिया, मिसलेनियस की फोर्म में, क्योंकि ICR के पेपर में पूछा गया था, इन्हें रेस, अनील बीट्स भूसन बाई 30 सेकंड, एक रेस में अनील जो है, भूसन को 30 सेकंड से बीट कर देगा, इन सेम रेस, भूसन बीट्स रागव बाई 60 सेकंड, भूसन रागव को 60 से बीट कर देगा, ठीक है, तो देखो, अनील, भूसन और राग हो माल लो अनील को 30 seconds लगते हैं तो भूसन को अनील भूसन को 30 seconds से बीट कर रहा है तो यानि कि भूसन को 30 seconds ज्यादा लग रहे हैं अनील से ती प्लस 30 और राग हो को कितना time लग रहा है अब यह बोल रहे हैं कि ऑनील और रागव की स्पीड की आवरेज निकाले तो बूसीस पीड आए कि लेकिन ये तो टाइम है अगर टाइम का यह ratio तो speed का क्या ratio है असर इसका reciprocal तो speed का यह ratio है भाई अब इसको वैसे उस form में मत convert करना कैसे या वैसे करने लग जाओ कि t t plus 30 t plus 90 से गुणा करके वैसे मत करो ऐसे करने को ऐसे भी कर शकते हो ना हमें तोड़ी जल्दी हो जाएगी एक बार करने को कर शकते हो या फिर ऐसे ही कर लो ठीक है तो speed का ratio आगया अब यह बोल रहे हैं कि भूसंस speed is the average of anneal and ragho anneal और ragho speed की average निकालेंगे यहने कि this plus this divided by 2 is equal to this इन दोनों की speed का average निकालेंगे तो यह average है तो इन दोनों की speed का sum क्या होएगा दो चीज़ों की average है नहीं 2 into this तो मैं इन दोनों का sum निकाल रहा हूँ यहने की 1 by t plus 1 by t plus 90 is equal to two times of अगर इनकी average 1 by t plus 30 है तो इनका sum 2 into 1 by t plus 30 है ठीक है तो इसको solve करते हैं ऐसे cross multiply होएगा तो उपर क्या आएगा t plus 90 plus t इनकी 2t plus 90 ओके और निच्चे क्या आएगा निच्चे आएगा t into t plus 90 तो मैं कर क्या रहा हूँ मैं steps को कम कर रहा हूँ ठीक हमें सारी चीज़े लिखने रहा और इधर t plus 30 आकर multiply होएगा हां जी sir t plus 30 और यह t into t plus 90 उधर उपर जाएगा हां जी sir 2 into t plus 2 into t plus 90 मैं steps कम करने कोसिस कर रहा हूँ थी जैसे normally मैं solve करूंगा वैसे करने कोसिस कर रहा हूँ और यह यहां पर 2 है तो 2 से काड़ दें यहां पर कट रहे दो एकम दो दो से जाएगा 45 पर जी यहां से अब देखो सरी काफी typical हो गया हाँ इसको typical वेसक करना पड़ेगा मैं कोई जादू ही तरीक का बता दू सिरफ इस question के उपर कि इसको ऐसे करो इनकी values के according एक्जाम में जाकर strike नहीं होएगा वैसा का आप मैं नहीं कर सकता यह exactly अगर first time हमारे सामने आएगा या exam में कोई इस टाइप का question है कि हमें ऐसे करना पड़ेगा ठीक है multiply करो तो यह basic calculation आपकी फास्ट होनी चाहिए यहाँ पर t square plus 75t plus 1350 तो यह जैसे मैं लिख रहा हूं आपको ऐसे लिखना आना चाहिए कि t into t square तो यह 45 और 30 होएगा तो 45 और 35 और 30 ठीक है उसके बाद इन दोनों की ठीक है तो t square कट रहा है दोनों जगह से t square कट रहा है तो जब यह 75t उधर जाएगा तो उधर क्या बच जाएगा पंदरा t, 15t is equal to this तो t is equal to 90 ठीक है पंदरा निम्हें होता है ने 135 तो t की value 90 है वो क्या पूछ रहे है था time in seconds taken by अनिल तूरंदा रेस अनिल को कितना time लग र लग रहे हैं तो t की value भी बतानी है या निकी option अगर हम इसको यहाँ पर LCM लेकर करते हैं तो क्या होता तो देखें LCM का मतलब मैं क्या बोल रहा हूं अगर इन तिनों को हम गुणा कर देते किस चीज़े t into t plus 30 into t plus 90 ठीक तो यहाँ पर कौन सी दो चीज़े बसती हमें पता ह है इन दोन का product बसता इसके लावग यहाँ पर बसता इसके लावग इन दोनों का product मैं वैसे करके देख रहा हूं करके नहीं देखा मैं उस way में क्या कुछ calculation बच रही है नहीं बच रही है कम आगे से वैसे ही करने लग जाएंगे न इस टाइब की चीज़ों को तो यहां पर बचेगा यहां पर होएगा t plus 30 और t plus 90 यहां पर होएगा t into t plus 90 इसके लाब बाक्य दो आएंगे यहां पर होएगा t into t plus 30 ठीक इन दोनों का जो sum है वो 2 into this होएगा नहीं वही ठीक था ठीक था कि था ठीक है clear तो क्या उत्तर था option है clear इस वीडियो के अंदर इतना ही इसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हो concept lecture 10 के अंदर फिर से racist करेंगे तो हमने linear racist कर ली जब सिद्धे रस्ते में सब भाग रहे हैं आगे हम करेंगे circular tracks के अंदर जो racist होए होएंगी जब बॉल दारे में भागेंगे तरकल में भागेंगे clear अगली वीडियो में मिलता हूँ अलो डियर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर हम पहुंच चुके हैं भाई concept lecture 10 के अंदर इससे पहले racist के अंदर हमने जो linear tracks होते हैं जब tracks सिद्धे होते हैं वो हमने किये हैं इसे पिछले वीडियो के अंदर आगे हम करेंगे जब circular tracks के अंदर racist हो इस वीडियो के अंदर 9 से 10 question ही करेंगे लगबग साथ 10 question हम करेंगे क्योंकि understanding वही रहेगी circular track के अंदर cleaner track वाली कुछ नई easy understanding होएंगी वो हम इन question के माद हमसे सीख लेंगे clear है तो हमेशा की तरह pen notebook एक अपनी rough notebook जिसके उपर आप first first question solve करोगे एक अपनी ऐसी notebook जिसके अंदर आप conception हो लिख रहे होंगे ठीक है circular races के जो बिल्कुल basic concept है basic सी understanding है वो मापको बता दूँ यहां पर वैसे सर इन में फरक क्या है circular races या straight race में लेको इन में यह फरक है मेरे बाई जो straight race है जो straight race है माल लो यह से लेकर B तक है तो यहां पर इस जगह पर बंदा एक बार ही आएगा straight race ऐसी तो आमने नहीं देखी ना बंदा भाग रहा है आ रहा है ऐसी रस्ते के उपर चक्र काट रहा हूँ नहीं अगर उसी रस्ते के उपर दोबारा चक्र काटने होते है तो इस तरह की race हो जाती है यहां कि इनके अंदर loop है जो starting point है उसी के उपर बंदा फिर शे आ जाता है depend करता है race कितनी लंबी है उसके उपर depend करता है कि यह कितनी बार वो starting point पर आता रहे गा इस तो इसमें क्या होएगा माल लो यह starting point है तो यह बंदा अगर यहां से भागा है यह dot जो है इसको आप एक बंदा माल लो माल यह बंदा भाग रहा है तो यह इसी point पर फिर से आ गया race में straight race में ऐसा नहीं होता यहां से start किया यहां पर कतम किया starting point पर फिर से आ गया देखो तो समझ मैं आ गई बात clear है यहां पर कहल लूप है अब इस लूप को examiner चाहे ऐसे करके बना ले square की form में बना दे या इसी loop को ऐसे करके बना दे या इसी loop को ऐसे करके बना दे उससे कोई फरक पड़ता है क्या circle में बगाए ऐसे बगाए ऐसे बगाए ऐसे बगाए ऐसे बगाए जब भी loop बनेगा straight वाली जो race है वो loop वाली race नहीं है यह loop वाली race है बस इनमें यही फरक है और को इन में फरक नहीं है बसे भागता रहेगा उसी जगह पर आता रहेगा बाकी वही distance is equal to speed into time वही concept अपने लगते रहेंगे सारे ठीक है तो चलिए जी अब जो circular races हैं इन में दो चीज़े हो सकती हैं या तो दोनों बंदे एक direction में भागेंगे या दोनों बंदे opposite direction में रहते हैं जैसे मालो यह जो race track है यह total 600 मेटर लंबा है यहाँ पर race हो रही है यह starting point है और एक बंदा इस तरफ बागेगा एक बंदा इस तरफ बागेगा देखो मैं कहां पर यह अलग लग भाग रहे है तो एक बंदा उस तरफ बाग रहा है यानि कि opposite direction में भाग रहे है clear है तो एक बंदे की speed मैंने माल ली अंदर वाले की जो अंदर कड़ा है 10 मीटर पर second और दूसरे बंदे की मैंने speed माल ली 20 मीटर पर second clear है तो मैं यहाँ पर यह पूछना चाहरा हूँ कि कितनी देर बाद दोनों बंदे मिलेंगे कितनी देर बाद यह दोनों बंदे मिलेंगे race start होने के कितनी देर बाद हो क्या रहा है जब यह opposite direction में भाग रहे हैं ऐसे तो क्या हो रहा है यह दोनों मिलकर पूरे चकर को clear कर रहे हैं यानि कि यहाँ पर मिले फर्स टाइम यहाँ पर मिले थे भाई इनको मैं वापिस बुला रहा हूँ इसे मानते नहीं है तो इस बंदे ने यहाँ से यहाँ तक का चकर cover किया था यहाँ पर मैंने animate कर के भी दिखाए यहाँ पर मि सब्सक्राइब कर कर चको कि दोनों आपस में मिल जाएंगे जब पूरे circle का distance दोनों मिलकर cover कर लेंगे थीख जी तो 600 میटर का distance कितने की speed से cover करेंगे कि पॉलबनों मिल कर रहे हैं तो पॉझे डारो तो और भाग रही हैंना कि सेम डारेक्षिंम है ओपोझे डारेकेशन में चाहिए relative speed का concept 20 plus 10 दोनों की speed का sum 20 plus 10 30 meter per second की speed से ये 600 meter का distance cover हो रहा है दोनों मिलने को बेताब है दोनों इस distance को cover कर रहे है तो यहाँ पर इनको कितना time लगेगा इनको 20 second लगेगा ये 600 meter का distance 20 second में cover कर शकते है अब एक और बात ध्यान से सुनिएगा ये 20 second में इस distance को cover कर लेंगे हाँ जी तो यहाँ पर कौन दोनों यहाँ पर ये दोनों लोग होंगे पहले ये starting point पर थे अब ये यहाँ पर खड़े है तो ये फिर से भाग रहे हैं तो 600 meter का distance फिर से 20 second में cover कर देंगे यानि मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि हर 20 second में मिलते रहेंगे हर 20 second में तो कहाँ पर मिलेंगे अब यहाँ पर मिले हैं बाद में यहाँ पर कहीं न कहीं मिलते रहेंगे लेकिन अगर ये opposite direction में भाग रहे हैं तो ये हर 20 second में 600 meter का distance cover करते रहेंगे तो ये हर 20 second में मिलते रहेंगे कहीं पर भी मिल सकते हैं, अब दूसरे एक तरह के क्वेशन आते हैं, कि starting point पर कब मिलेंगे, दूसरे कैसे question है, starting point पर कब मिलेंगे, तो जब यह starting point पर मिल रहे हो, यानि कि exactly यहाँ पर कब मिलेंगे, तो अब मुझे देखना पड़ेगा, अंदर वाले बंदे का नाम में ने A और बाहर वाले बंदे का नाम में ने रख दिया है B स्टार्टिंग पॉइंट पर अगर इनको मिलाना है यानि कि उस वक्त दोनों बंदे स्टार्टिंग पॉइंट पर अवेलेबल होने चाहिए तो ये जो बंदा A है ये चाहिए किसी भी डियारेक्शन में भाग रहा हो फरक नहीं पड़ता मैं फूझना चाह रहा हूँ ये स्टार्टिंग पर कब आएगा चाहिए ऐसे भागे स्टार्टिंग पर तो ये तभी आएगा जब पूरा चकर काट लेगा आप बोलोगे जी हाँ सर वार्शचे जीनियस थेंक्स I know that ठीक है तो स्टार्टिंग पर तो तभी आएगा जब पूरा चकर काट लेगा तो ये बंदा A पूरा चकर कितनी देर में काट लेगा 600 मीटर का डिस्टन्स 10 मीटर की स्पीड से हर 60 सेकिंड के अंदर यहीं पर खड़ा मिलेगा 60 सेकिंड में एक चकर काट लिया 60 सेकिंड में एक और चकर काट लिया 60 सेकिंड में एक और चकर काट लिया जो बंदा B है ये 600 मीटर का डिस्टन्स 20 की स्पीड से हर 30 second में काट लेगा आप बोलोगे जी हां sir तो अब देखो ध्यान से सुनिएगा जो बंदा A है ना वो 60 second के multiple पर आपको यहां पर मिलेगा 60 second के बाद यह एक चक्र काट लेगा आप बोलोगे जी हां sir फिर अगले 60 second के बाद फिर काट लेगा आप बोलोगे जी हां sir यानि की 120 second के बाद यह फिर यहां मिलेगा रे स्टार्ट होने के 120 second बाद हर 60 second में पुरा चक्र काट रहा है 180 second पर फिर यहां मिलेगा तो यह जो बंदा A है यह 60 के multiples में यहां पर मिलेगा जो बंदा B है यह हर 30 second में यानि की 30 second के बाद जब 60 second हो जाएंगे यह फिर यहीं पर मिलेगा क्योंकि हर 30 second में बाद चक्र पुरा कर ले रहा है फिर 90 second में तो हमें क्या करना है हमें यह देखना है कि minimum कितने time में यह दोनो starting point पर मिलेंगे examiner ऐसा पूछेगा पहले question क्या बन रहा था दोनों opposite direction में बाद रहे हैं कि minimum कितने time पर यह मिलेंगे चाहे कहीं पर भी मिले तो हम क्या देख रहे थे कि पूरे 600 meter के distance को मिलकर कितनी देर में cover कर लेंगे हमने कर लिया अब की बार वो यह नहीं बोल रहा minimum कितने time में मिलेंगे वो बोल रहा है starting point पर मिलेंगे तो मैंने देखा कि यह तो भाई हर एक 60 second में यहाँ पर होगा दूसरा बंदा हर एक 30 second में यहाँ पर होगा 30 के multiple पर होगा तो ऐसा कौन सा time है जब दोनों बंदे यहाँ पर होँगे यानि कि 30 और 60 का LCM least common multiple जो इसका भी multiple हो जो इसका भी multiple हो यानि कि 60 30 और 60 का LCM तो 30 और 60 का LCM क्या है 60 तो 60 second पर दोनों यहाँ है कि नहीं तो 60 second के बाद दोनों यहाँ मिलेंगे आपको अगले 60 second के बाद फिर दोनों यहाँ मिलेंगे अगले 60 सेंड के बाद फिर दोनों यहां मिलेंगे हर 60 सेंड में मिलते रहेंगे यहां पर चाहिए यह ओपॉजिट डारेक्शन में भागे हैं यह सेम डारेक्शन में भागे हैं अगर स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलने के लिए वो पूछ रहा है तो एक ही बात है ना स्टार्टिंग पॉइंट पर तो दोनों को आना पड़ेगा पूरा चक्र मारना पड़ेगा दोनों को यह पॉइंट समझ में आ गया अब आगये बढ़ू अब वो काम करें कि जब यह बाग रहे हूं तो इनको रोग देता हूं उनको स्टार्ट करता हूं देखो ओपोजिट में नहीं तो यहां पर भाग रहे थे वहां पर सेम डारेक्शन में बाग गये हैं दोनों तो बताओ यह पिछले वाला मैं इनको बंद कर रहा हूं एक पार दोनों सेम डारेक्शन में भाग गये हैं ब्लू वाला कितनी स्पीड ब्लू वाला तेज भाग गयाता है ना तो ब्लू वाले की स्पीड मैंने रग दी 20 मेटर पर सेकिंड है और इसकी स्पीड मैंने रग या 600 मेटर प्रेक का अब ध्यान से मेरी बात को सुनो आप बताओ पहले यह ब्लू वाला यहां पर दोनों इकठे भागे हैं ब्लू वाला आगे निकल जाएगा तो यह कितने सेकिंड के बाद मिलेंगे या फिर उसको भी छोड़ो यह कब मिलेंगे क्या कंडिशन होनी प्रेक्सिन में थे तो मिल गए जब दोनों ने मिलकर 600 मिटर का डिशन कवर किया तो मिल गए तो जब आपके स्कूल में कभी रेस हुई हो तो जो बंदा फर्स्ट चल रहा है वो लास्ट वाले बंदे को दुबारा मिल जाता है कई बार अगर 3000 मिटर 5000 मिटर के आपके स्कू पिच्छे से आके मिलेगा पिच्छे से आके कब मिलेगा जब पूरा एक चक्र एक्स्ट्रा कवर करतेगा कैसे अभी बताता हूं देखो डेमो दिखाएंगे आपको टेंशन नहीं लेनी जिस चीज का डेमो दिखाया जा सकता है और डेमो दिखाना यूसफुल होगा ब्लू आगे निकल गया चीज को नौट करिएगा ब्लू वाला उसको कब मिलेगा? पिछे से आके ही मिलेगा और तो कुछ वू बिकोज उसकी स्पीड ज्यादा है यह इसको कहा पर मिला जरूरी नियर स्टाठिंग पर मिलेगा है यह यहां पर मिला तो क्या हुआ? इसने यहां तक मालो पूरा एक चक्र काट लिया था और इतना इसने 1.2 चक्र काट लिये थे तो उस बंदे ने 2.2 काट लिये थे एक चक्र एक्ष्ट्रा काट लिया था तो जो बंदा तेज है वो पीछे से अब देखो दुबारा उसको मिला है वहाँ पर ठीक है क्योंकि उससे एक और चक्र एक्ष्टा काट लिया इसने दो चक्र एक्ष्टा काट लिया इनकी रेस कतम होगी कि नहीं है वाई चलो हम अपना काम करते हैं कि अर्य ऐसे चलते रहेंगे चलो हम आपको समझाब लिपको रोग देते हैं तो अब सुनो ध्यान से कितने सेकंड बाद मिलेंगे तो यह तब मिलेंगे जब जो तेज चलने वाला बंदा है क्योंकि तेज चलने वाला एक चकर extra यहनि कि 600 meter extra चल देगा कितनी speed से क्योंकि यह same direction में जा रहे है same direction में जा रहे है 15 meter तो हर एक second में यह भी cover कर रहा है 20 meter तो हर एक second में यह cover कर रहा है तो यह 5 meter per second extra cover कर रहा है इस नीचे वाले के comparison में हर second में 5 meter extra cover कर रहा है तो पूरे 600 meter कब cover करेगा ये 120 second में 120 second में क्या होएगा 120 second में ये 600 meter extra cover कर देगा उसके comparison में इसकी speed कितनी extra है same direction में जारे है न डिफरेंस meter करेगा तो जो भी इनकी speed का difference है उस difference है जब ये 600 meter extra cover कर देगा 600 meter cover कर देगा तो ये मिल जाएंगे जैसे यहाँ पर मिले थे तो ये बंदा जो है जो तेज भाग रहा है ये हर 120 second में उससे एक चकर extra काट देगा ये उसको हर 120 second में मिलेगा जैसे ये अगली 120 second होगी ये एक और चकर extra काट देगा दिखाये था ना दुबारी फिर मिला था जैसे ही 120 second होगी फिर एक बार फिर मिल जाएगा पिछे चाहके तेज भाग रहा है फिर से पिछे चाहके मिल जाएगा ये system है मेरे वाई ये concept है अगे बढ़ जाएं फिर in questions को करें questions के माद्धियम से करेंगे तो और ज्यादा clear होगा यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है base question करो और इन questions को करने के लिए हमेशा diagram बनाने की ज़रूद नहीं है तो मैं आपको वैसे ही हवा में बताऊंगा एक अधिस का diagram create करूँगा circular running path 600 meter in circumference फिक है two men start from the same point and walk in opposite direction opposite direction में walk कर रहे हैं आपर हमें diagram बनाने की ज़रूद नहीं है एक उस तरफ जा रहा है एक उस तरफ जा रहा है बस आपको concept पता होना चाहिए after how much time will they meet तो जब opposite direction में जा रहे हैं तो कब मिलेंगे जब दोनों मिलकर पूरे चकर को cover कर लेंगे दोनों की speed का sum होएगा यानि कि 600 मेटर का distance जब 3 मेटर पर second और 5 मेटर पर second 8 मेटर पर second की speed से cover होगा उतने time में मिलेंगे इतना distance इतनी speed से cover होगा तो इतने time में मिलेंगे हर इतने time में मिलते रहेंगे तो first time इतने second के बाद मिलेंगे 8 के अंदर 4 और 2 होते हैं से मैंने काट दिया 100 को 25 पर 2 से मैंने काट दिया 6 को 3 पर 25 तीश थी पिचत्र हर 75 सेगंड में मिलेंगे है हर 75 सेगंड में मिलेंगे फिर 150 सेगंड पर मिलेंगे तो मैं देखना चारा हूं कि कितने सेगंड मिलेंगे तो डियागराम बनाने की जरूतरी है बस आपको समझा रहा हूं बस तो हो क्या रहा है दोनों सेम डारेक्शन में भाग रहे हैं एक बंदा आठ की स्पीड से भाग रहा है एक बंदा पांच की स्पीड से भाग रहा है तो जब सेम डारेक्शन में भाग रहे हों तो जो तेज भागने वाला बंदा ह वो पीछे से आगे पकड़ता है इसको कब पकड़ता है जब यह इतना distance extra travel कर ले जितना की पूरे round की लंबाई है ताकि वो एक चक्र एक्ट्रा मार पाए पूरे track की लंबाई है 720 720 मीटर का distance जब इन दोने की speed का difference क्या है 8 में से 5 क्या है 3 same direction में भाग रहे हैं 3 मीटर पर second की speed से तैह हो जाए distance upon speed टाइम आ जाएगा 240 second के बाद यह इसको पीछे से आगे पकड़ लेगा हर 240 second में अगले 240 second में फिर पकड़ देगा एक और round extra मार देगा किया तेज़ वाले बंदेग हो मंदे-वाले बंदे comparison में एक राऊंड एक्स्रा मारने में इसको 4 1 ने लगते हैं अगले दो support future एक राऊंड एक ठा़ देगा एक गंटह में कितनी बाद मिलेंगे और गंटे में 36 seconds होते हैं और हर 240 सेकंड में यह इसको पीछे जाय के पख़ड रहा है 12 उनी 24, 12 यह 36 15, 15 बार कितनी बार? 15 बार Easy question है, एक बार basic चीज़े समझ में आजाएं यह बताओ A and B started from same point on a circular track of length 500 meter and run in the same direction with speeds 5 meter per second and 4 meter per second if they run continuously after what time do they meet at the starting point अब की बार क्या पूचा है कि starting point पर कब मिलेंगे? यह निपूचा है कि कहीं पर भी मिल जाएं starting point पर कब मिलेंगे? तो दोनों बंदे starting point पर होने चीएं तो अब मैं क्या देखूँगा कि हर एक बंदा starting point पर कितने time के बाद आ रहें? तो अगर मान लो आपने यहां से race की start तो अब starting point पर कब आओगे? जब आप पूरा रस्ता travel करके आ जाओगे? तो मैं देख रहा हूँ एक बंदे का नाम A है एक का B है तो 500 मीटर को च्यार की speed से cover करने में यह B है कितना time लगेगा? 125 second हर 125 second में B आपको यहां पर मिलेगा और 500 मीटर को 5 की speed से travel करने में कितना time लगेगा? 100 second हर 100 second में आपको A यहां पर मिलेगा 100 second उसके बाद 200 उसके बाद 300 ऐसे हर 100 second में मिलता रहेगा 100 के multiples पर मिलेगा यह 125 के multiples पर मिलेगा हमें ऐसा multiple चीए जो दोनों के अंदर आता हो least common multiple चीए LCM चीए तक इसका भी multiple हो इसका भी multiple हो तक यह दोनों मुझूद मिले इन दोनों के LCM ले लो 125 और 100 लों पर मिलेंगे फिर दोनों यहां मिलेंगे अगले 500 सेकंड होते हैं फिर दोनाय मिलें क्या पुछा है if they run continuously after what time do they meet at the starting point तो 500 सेकंड में मिलेंगे तो आप 60 से डिवाइड कर दो मिनट्स में आ जाएगा 68 8 मिनट 20 सेकंड ठीक clear and we started from a same point on a circular track of length 600 meter and run in same direction with speed 6 meter per second 4 meter per second if they run continuously how many times do they meet at the starting point each hour एक गंटे में कितनी बार मिलेंगे तो हमें देखना पड़ेगा हर कितने सेकंड में मिलते हैं तो एक को कितना time लगता है a starting point पर कितने सेकंड में आ जाता है जब वो 600 meter के distance को 6 meter per second से cover कर देगा हर 100 second में a आपको वहीं पर मिलेगा हर 100 second में वहीं पर अगले 100 second में फिर यानि कि 200 second पर 300 पर 400 पर 500 पर ऐसे b जो है हर कितने सेकंड में आएगा जब वो पूरे चक्कर को इस स्पीड से काड देगा 600 पटे 4,500 हर 1500 second में 150 second में भी वहीं पर मिलेगा तो इन दोनों का LCM क्या होएगा भाई इन दोनों का LCM हो जाएगा 300 तो 300 second के अंदर जब 300 second होएगा ये दोनों मिलेंगे वहाँ पर starting point पर ही मिलेंगा आपको ठीक है हर 300 second में मिलेंगे वहाँ पर ये बोल रहा है एक गंटे में कितनी बार मिलेंगे एक गंटे में कितने second होते हैं 3700 second होते हैं ये हर 300 second में वहाँ पर मिलते हैं 12 एक गंटे में 12 बार मिलेंगे आपको वहाँ पर ठीक है और कोई काम है नहीं इनको ठीक है तो देखो आप ट्रैक को सहे गोल बना लो या स्क्वाइर बना लो क्या फरक पड़ता है भाग तो लूप में ही रहे है तो सर ये ट्रैक को ये स्क्वाइर क्यों नहीं बनाते हैं आप बताओ ऐसे रेस में ट्रैक को स्क्वाइर क्यों नहीं बनाते हैं क्योंकि एकदम से खड़ा मुड़ना पड़ेगा इसे तेज भाग रहा है एक दम से उड़ना पड़ेगा सरकल में क्या है स्पीड बर करार रहती है सिमेट्रिक है दीरे दीरे डारेक्शन बदलती है इसमें सडन 90 डिग्री बदल नहीं पड़ जाएगा तो तो चाहे सरकल हो चाहे स्क्वेर हो बात एक ही है इसने यहां से रे स्टाऩ की है दुबारा पुरे लूप को complete करके फिर यहां आजएगा यह पूरे लूप को complete करके फिर यहां आजएगा तो यह equation मैंने सिरफ इसलिए लिया है यह ना हो कलको triangular race का track आजाए और आपको यह लगे ट्रेंगल वाले क्वेशन तो क्राइनी बात एक है मेरे भाई जिस्ट वह लूप में चल रही है ठीक हो सरकल वाले रूल ही वहां पर लागू हो जाएंगे यहां पर है क्या 200 मीटर का ट्रैक है एक 5 की स्पीड से बाग रहा है एक 4 की स्पीड से तो after how much time they meet at starting point तो देख लेते हैं तो पहले वाला बंदा हर कितने सेकंड में आ रहा है 200 मीटर को 5 मीटर की स्पीड से कवर कर रहा है 5 के 20, 40 सेकंड में A जो है हर 40 सेकंड में वहां से गुजर रहा है और B जो है 200 बटेचियार हर 50 सेकंड में वहां से गुजर रहा है तो इन दोनों का LC क्या है भाई 40 और 50 का 200 हर 200 सेकंड में क्या होएगा ए और भी दोनों वहां पर मौजूद मिल जाएंगे हर 200 सेकंड में एक एक्जेक्ली सेम रूल है पताओ त्री फ्रेंट्स मैं चाहता हूँ आप इस पर थोड़ा सा टाइम दो मैं पानी पिता हूँ ऐसे लाइव वीडियो में इस होल करने कोशिस करो फिर भी ना सोल हो मैं यह चाहता हूँ कि आप जरूर इस पर टाइम दे आप से ना निकले तो सोचो क्या अलग है इस क्वेशन में आप क्या कर सकते हो क्वेशन का सोलूशन एक दम से नहीं देखना होता आपके दिमाग लगाने की प्रैक्टिस यहां पर हो रही है आप दिमाग नहीं लगाओगे तो फिर क्या फाइदा मेरी प्रैक्टिस करवाने आ रहे हो कि यहां पर इसलिए जी देखते हैं तो इस क्वेशन के अंदर क्या हो रहा है यह यह बोल रहा है कि तीन बंदे कब मिलेंगे या फिर जब यह तीन बंदे मिलेंगे एक इतना भाग चुका होगा कोई दिक्कत नहीं है अब पहले टाइम तो निकाल ले कि कितने टाइम में मिलेंगे फिर एकी स्पीड तो हमें पता ही है स्पीड इंटू टाइम उसका डिस्टेंस मिल जाएगा और चैलेंज यह है कि टाइम कैसे निकालें कि कि कितने टाइम के बाद तीनों मिलेंगे तो देखो जरा बहुत ही इसी है यहां पर डियाग्राम से समझा देता हूँ यहां पर डियाग्राम से समझा देता हूँ कि ऐसे रन कर रहे हैं दोनो जैसे घड़ी चलती है और C एंटी क्लोकवाइस रन कर रहा है यह ऐसे इनकी स्पीड क्या है आठ पांच और च्यायर मीटर पर शेक ठीक है तो स्टार्ट फ्रोम सेम पॉइंट A एंट भी रन इन क्लोकवाइस ठीक है यह हमने पढ़ लिया तो यह सारे स्टार्ट पर कम बिलेंगे यह पुसा है या कहीं पर भी कम मिलेंगे इव दे इन सब को यहां पर कम बिलेंगे यह देखना है तो वह तो एजी हो जाएगा है न कहीं पर भी रन करते हैं वह वह बहुत रहा है और मजएदार रहता इसे तो फिर इनका LC हम ले लेंगे क्या है तो देखो टोटल जो ट्रेक है वो कितनी दूर का है टोटल ट्रेक है मेरे भाई 800 मेटर का तो ए हर एक कितने सेकिंड में स्टार्टिंग पाइंट से गुजरेगा 800 मेटर के डिस्टन्स को 8 मेटर की स्पीड से 800 बटे 8 हर 100 सेकिंड में ए क्या करेगा ए यहां से गुजरेगा ऐसे हर 100 सेकिंड में यहां से गुजरेगा और बी 800 मेटर के ट्रेक को 5 की स्पीड से 800 बटे 5 हर 160 सेकिंड में यहां से गुजरेगा ठीक है जी और C 800 बटे में 4, 200 हर 200 सेगिंड में यहां से गुजरेगा ठीक है यह बले ही उस तरफ बाग रहा है लेकिन यहां पर आएगा तो हर 200 सेगिंड में यहां से गुजरेगा तो आपने क्या करना है 100, 160 और 200 इनका इलसियम लेना है ऐसा कौन सा नंबर है जो इसका भी मुल्टिपल है इसका भी मुल्टिपल है इसका भी मुल्टिपल है तकि यह सारे यहां पर मुजूद हो इसमें तो कोई चैलिंज ही नहीं है मैं जो सोच रहा था वो क्वेशन साहद आग गया है तो 200 के अंदर 100 तो अलड़ी है तो 100 को तो भूल जाओ तो 200 और 160 का एलसियम लेना है मेरे भाई 200 दूनी 400 600 800 तो 800 है इसके अंदर यह सारे नंबर होएंगे इनका एलसियम आजाएगा 800 सेकंड हर 800 सेकंड के अंदर क्या होएगा यह सारे यहां पर मौझूद मिलेंगे सबसे पहले 800 सेकंड में यहां पर तीनों मौझूद मिलेंगे अगले 800 सेकंड में फिर यहां पर आजाएंगे अगले 800 सेकंड में फिर यहां पर आजाएंगे तो यह 800 सेकंड पर यहां मिल रहे हैं अब यह क्या बोल रहे है यह बोल रहे है if they continue running till all of them meet at the starting point वो भागते रहे जब तक सब starting point पर ना मिल गए तो 800 seconds में मिल गए तो 800 seconds में सब रुख गए अब यह बोल रहे है यह कितना दोड़ा होगा 800 seconds में यह कितना दोड़ा होगा यह time है speed कितनी है कि 8 meter per second ठीक है मैं यह वाला question सोच रहा हूँगा at what time will they meet for the first time your first time कभ मिलेंगे यहाँ पर starting point पर कभ मिलेंगे यह नहीं पूछ रहा कहीं पर भी यह सोच ओ ठीक मैं भी directly solution करवा दूँगा मैं zoom कर लूँगा कि आपने pause करके इस पर तोड़ा सा time देना अब खुद निकालोगे method को मुस्किल नहीं है खुद निकालोगे मजाएगा ठीक तो इनके नाम में दे देता हूँ A B और C A B और C सेम डिरेक्शन में भाग रहे हैं माल लेते हैं उस डिरेक्शन में भाग रहे हैं इनकी स्पीड क्या है इनकी स्पीड इसने बताई है 6, 8 और 9 छे, 8 और 9 ठीक हूँ तो 600 मेटर का यह circle है जो ट्रेक है वो 600 मेटर का है तो कितने टाइम के बाद वो मिलेंगे first time उसलिए जिए देखो यहां पर यह condition नहीं कि starting point पर मिलना है यहां पर मिल जाएं यहां पर जाएं सबसे पहले कब मिलेंगे तो मैं ये निकाल सकता हूँ कि A और B सबसे पहले कब मिलेंगे A and B कितने सेकंड के बाद मिलेंगे निकाल सकते हो कि नहीं ये तो मैंने आपको बता है सेम डारेक्शन में भाग रहे हैं तो दो बंदे कब मिलते हैं थेज भागने वाला बंदा एक round extra काटते है जिए बागने वाला एक round slide काटते है वो पिछे से आके उसको पकड़ता है तो पूरा round कितने का है पूरा round है 600 meter का जिए 600 meter का distance 8-2 meter per second की speed से जब कबर होएगा यानि कि 300 second के अंदर क्या हुएगा B A को पिछे से आके पकड़ेगा 300 सेकिन में और हर 300 सेकिन में वो उसको पिछे से आके पकड़ेगा क्योंकि हर 300 सेकिन में ऐसा होगा कि B एक राउंड एक्स्ट्रा काड़ देगा क्योंकि उसकी स्पीड 2 मिटर पर सेकिन एक्स्ट्रा है 600 मिٹर का round है, हर 300 second में एक round एक्षाओ, काटदेगा घर 300 second में A और भी मिल रहे हैं चाहें कहीं पर भी मिले, पहले 300 second पर मिले, पिर 600 second पर मिले फिर 900 पर, फिर 1200 पर अब मैं देख रहा हूँ कि A और C कब मिलेंगे, अब आप बहूँ है आप A और C क्यों देख रहे हो B और C क्यों नहीं देख रहे है अब मापको बताता हूँ देखो मालो किसी जगह पर A जो हो B से मिल रहा है कोई नो कोई टाइम है A जो हो B से मिल रहा है और उसी वक्त A जो हो C से मिल रहा है तो तिनों मिल तो गए A B से भी मिल रहा है A C से भी मिल रहा है तो तिनों मिलतों गए किसी एक वक्त पर B अगर A से मिल रहा है और B उसी वक्त पर C से मिल रहा है तो तिनों मिलतों गए B A और C से दोनों से मिल रहा है A B C तिनों इकटे तो हो गए तो आप A और B के बाद A और C ले लो B और C ले लो कुछ भी ले लो फरक नहीं पड़ता अब मैं देख रहा हूँ कि A और B हर एक 300 सेकंड में मिलेंगे अब मैं देख रहा हूँ A और C हर एक कितने टाइम में मिलेंगे A और C A और C तब मिलेंगे C क्योंकि तेज भाग रहा है यह सेम डिरेक्शन में भाग रहे है तो तेज भागने वाला बंदा यानि कि 9-6 3 जब 3 की स्पीड से 600 मिटर का ट्रेक 600 मिटर का एक राउंड एक्स्टा मार देगा यानि कि हर 200 सेकंड में क्या होएगा C A को मिलेगा तो देखो 300 के मल्टिपल पर 600 सेकंड में क्या होएगा A और B मिलेंगे और 600 सेकंड पर A और C मिलेंगे 600 सेकंड पर A और C मिलेंगे तो 600 सेकंड इन दोनों का LC में 600 सेकंड पर A और B भी मिल रहे होंगे और A और C भी मिल रहे होंगे A-B से भी मिलेगा C से भी मिलेगा य데 достаточно भी मिल रहे है समझ गेना यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा कोई भी दो का पेर लेङ लो इन दोनों काइलसिम लेलो उसका मतलब है कि दोनों मिल रहे हैं 600 सेकिंड पर 300 मिल रहे हैं क्योंकि 600 इसका भी multiple है यह दोनों भी वहाँ पर मरेंगे 200 सेकंड पर यह भी वहीं पर रहेंगे यह और शी भी तो हर 600 सेकंड पर यह तीनों मिलेंगे सर कहां पर मिलेंगे यह हमें नहीं पताए कहीं न कहीं ट्रैक पर ही मिल रहे हूँ कि यहीं पूछाएगा 600 सेकंड कि कितनी मिनट पाद मिलेंगे तो 60 से कंड से डिवाइड कर दूँगा एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं यानिक दस मिनट भाई 10 मिनट में मिलेंगे पहली बार एक क्लियर यह बता हूँ यह देखता हूँ आप बताओगे कि नहीं तब से इस कंसेप्ट को चिला चिला के बता रहा हूँ इन की स्पीड का रेशी है इनकी स्पीड का रेशी है तो यही इनके डिस्टन्स का रेशी है लीनियर ट्रेक में बताए है आपको सित्धी रेस में कि same time में अगर इन की speed का twist to one है इसकी speed अगर दूग नहीं है तो same time में double दूर चला जाएगा अगर यह दो मिटर distance कवर कर रहा है उतने time में एक मिटर distance कवर करेगा यही मैंने बताया speed का ratio or distance का ratio same है अगर time constant है तो race के अंदर इकठी भागते हैं सब जितने time में दो मिटर जाएगा उतने time में एक मिटरी जाएगा ठीक है अब यह क्या बोल रहे हैं how many times the top runner cross is the last runner तो मैं आपसे बूज रहा हूँ top runner last runner को cross कब करता है कौन सी condition में जब वो एक round extra मार के आ जाए पिछे से अभी cover करता है उससे आगे बाग रहा है top runner पिछे से आगे उसको पकड़ता है जब वो एक round जितना distance extra cover कर ले जब यह 2 meter भागेगा तो यह 1 meter भागे तो इन दोने के बीच में gap कितना है 1 meter का मैं इस gap को उतना करना चाह रहा हूँ जितना एक round की लंबाई है round की लंबाई कितनी है 200 meter तो मैं इसको 200 गुना कर रहा हूँ और एक चीज़को तो 200 दुनी 400 जब यह 400 meter भागेगा तो यह 200 meter भागेगा तो track की लंबाई कितनी है सर 200 meter है तो याने की देखो इसने एक ही round मारा है इसने 2 round मार दिये आकर पकड़ लिया ना पीछे से इसने 2 round मार लिये वहीं पर पकड़ दिया वहीं पर दबोच लिया starting point पर दबोच लिया इस case में तो ठीक है अलग यह कहीं पर भी पकड़ सकते है दूसरे को ठीक है 200 meter का gap है तो जैसे ही ये 400 meter भागेगा जब ये हर एक 400 meter भागेगा ये उससे एक round extra काट चुका होगा जब ये 400 meter भागेगा वो 200 meter भागेगा ये एक round extra काट चुका होगा उससे clear है हर 400 meter जब भी भागेगा ये top runner उसको पिछे सागे पकड़ रहा होगा अब ये बोल रहे है कि 1500 meter की race है ये इसको कितनी बार पकड़ेगा तो देखो 1500 meter भागने के लिए इसको 400 meter कितनी बार भागना पड़ेगा 400 चोके 1600 च्यार बार तो पूरा नहीं भाग पाएगा 400 meter तीन बार पूरा पूरा भाग पाएगा उसके बाद 300 meter क्या होएगा 400 से जब 1500 के डिवाइड ग्रोगे 400 ती ये 1200 और 300 meter एक्स्ट्रा भटचेगा तो भाई 1200 के distance में ये उसको तीन बार पकड़ चुका होगा उसके बाद 300 meter एक्स्ट्रा है ये पीछे से आ नहीं पाया होगा आ नहीं वाला होगा रेस खतम होगी इन सो मीटरी एक्स्ट्र है 400 मीटर होता था यह पकड़ देता तो तीन बार पकड़ पाएगा यह उससे तीन बार आगे निकलेगा अब यह मत बोलना है कि इन स्ट्राइब में बिता आगे निकला थे इन उन्हें मना कर दिया डॉंट कंसीडर दा स्ट्राइब एक लिर अवैसा यह क्वेशन करोंगे एक्जाम में आया हुआ यह एक्जाम में आया है वह वह क्वेशन है अग तो फाइव किलामेटर राउंड यानि कि डाई सो मीटर का है डाई सो मीटर का रस्ता है इफ देर स्पीड सार इन दिस रेश्यो ए और बी कि स्पीड का रेश्यो है फाईव इस्टू फॉर तो डिस्टंस का रेश्यो भी यह होएगा जितने टाई में यह पांच मीटर कवर करेगा यह यह पांच मीटर कवर करेगा यह पांच मीटर कवर करेगा तो यानि कि उससे एक मीटर एक्टर कवर कर रहा है टेज भागने वाला बंदा मंदे भागने वाले बंदे को कब पकड़ता है race में round वाली race में circular race में जब उससे एक round extra काट ले एक round की लंबाई है dhyso मैं इस एक कि जगर dhyso करना चाहता हूं जी तो डाइसो गुना कर दूँ डाइसो 250 इंटू 5 ये जब 1250 मिटर दोड़ेगा तो 250 इंटू 4 ये 1000 मिटर दोड़ रहा होगा डाइसो का गैप कर दिया मैंने यानि कि जैसे ही ये 1250 मिटर दोड़ेगा ये उससे डाइसो मिटर एक्सा दोड़ जुका ये उसको पीछे से आकर पकड़ेगा देखो एफ डाइसों मेटर की ट्रेक है इसने कितने रांड काटे हैं 1000 divided by 250, इसने 4 rounds मारे हैं, 1250 divided by 250, इसने 5 rounds मारे हैं, तो एक round extra मारती है न, just concept को strong कर रहा हूँ, एक round extra मारने पर पकड़ता है, तो जब ये 1250 भागेगा, तो ये 1000 भाग रहा हुगा, अगले बार 150 जब ये भागेगा, ये फिर 1000 भाग रहा हुगा, तो ये हर 1250 मेटर जैसे ही भा केमेटर की है, तो 1250 इंटू 2, 2500, इंटू 3, 3750, उससे थोड़ा सा कम है, इंटू 4 उससे आगे निकल जाएगा, 5000, तो तीन बार, 4000 मीटर के अंदर ये तीन बार पूरा-पूरा आता है, तो तीन बार पकड़ेगा उसको, इतनी बार पार करेगा उसे, तीन बार पार करेगा क्लियर है जी, ठीक है, और इस टाइप के क्वेशन में, स्टार्टिंग वाले को कुंसिडर नहीं करते, लास्ट क्वेशन जो बताया था, ज्यादा श्याना नहीं बनना है, स्टार्टिंग में भी तो पकड़ेगा, ये बताओ, इन ए 1000 मीटर रेस अराउंड ए स्टेडियम having the circumference of the osometer, the top runner meets the last runner exactly at the end of 6th minute, यानि कि जब 6 मिनट खतम हो जाती है, तो top runner last runner से मिलता है, if the top runner runs 50% faster than the last runner, ये top runner है मेरे की तरह, ये last runner है, आप की तरह, ठीक है, इनकी speeds का ratio क्या है, 3 is to 2, जो speed का ratio, वही इनके distance का ratio होएगा, same time में, ये 3 मिटर भागेगा, तो ये 2 मिटर भागेगा, ठीक है, ये 3 मिटर भाग रहे है, 2 मिटर, इससे 1 मिटर ज्यादा भाग रहे है, ठीक है, तो वो last runner को कब पकड़ेगा, circular race के अंदर, जब एक पूरा round extra मार चुका होगा, round कितने मिटर का है, round तसर 200 मिटर का है, इस एक की जगा 200 करूं, situation को 200 गुना कर दूं, 200 ती ये 600, जब ये 600 मिटर भागेगा, 200 दुनी 400, तो ये 400 मिटर भागेगा, तो ये एक round जीतना distance extra काट लिया न, इसने, पकड़ लिया न, उसको, तो ये हर 600 मिटर में, उसको एक बार पिछे स और जब इसने इसको पकड़ा, तो उसने time बता रखा है, इसने बताए कि इसने 6 मिनट पूरी हो गई थी, 6 मिनट के end में, end of the 6 मिनट, जब 6 मिनट जश्ट पूरी होई, तब इसने इसको पकड़ा, अब बोल रहे हैं, इसकी speed बताओ, अच्छा, इसने इसको पकड़ा, तो 6 मिनट हो गई थी और इसने इसको पकड़ा तो इसने 600 मिटर डिस्टेंस रन कर लिया था तो यानि कि इसने 6 मिनट में 600 मिटर डिस्टेंस रन किया है तो 6 मिनट के अंदर अगर 600 मिटर डिस्टेंस रन किया अब यह पूछ रहे हैं कि टोप रनर ने रेस को कब फिनिस किया तो रेस तो 1000 मीटर किये भाई तो यह 6 का सोगुना है यह 10 का सोगुना है अगर 600 मीटर भागने में 6 मिनट लग गए तो 1000 मीटर भागने में 10 मिनट लग गए हूंगे 10 मिनट में खतम किया है टोक रणर है option c clear है clear है तो बस अपना concept भी clear है आपर यह वाली वीडियो भी clear है तो अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं इन questions को मेरे भाई बार बार repeat करते रहो यह मैं बार बात बार बार बोल रहा हूं ताकि आपके दिमाग में बैड़ जाए इंप्रिंट हो जाए आपके दिमाग में ठपा लग जाएगी बार-बार करना है बार-बार करना है अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं अलो डियर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर इसके अंदर हम अपने जो इसके अंदर में रख पाया में रख सकता था बट मेरे को लगा क्या अलग से करवाना बैतर रहेगा तो डेफिनेटली आपके लिए ज़रूर है और हाँ इन सारे questions को आप कर शकते हो को जितने भी concept हम पहले सीख चुके हैं यह question उन्ही concept के उपर based होते हैं जो हम पहले कर चुके है basic concepts तो मेरे बताने से पहले आपने क्या करना है अपने कोशिस करनी है questions को अच्छी तरी किसे करने की फिर भी ना कर पाओ तो मैं तो हूँ शाट करें हमेशा की तरह अपना pen notebook और अच्छे से माहूल बना कर बैठो तकि मज़ा आए पड़ने में ठीक है एक पूजा की तरह जैसे लोग पूजा करते हैं जोत बत्ती करते हैं जोत लगते हैं तो नहाद हो के ऐसे पुरा माहूल बनाके लगाते हैं पुरा पवित्र पवित्र फील करके और ढाई भी ऐसे किया करो मतलब कि थोड़े से एफट पांच ये नहीं कि अब कई बंदे इसको seriously लेकर मतलब कि sun की की के ऐसे करके वैसे करके कपड़े दो के फिर वैट नहीं कहने का ये मतलब है कि 5-7 मिनट थोड़ा सा माहूल ठीक ठाक कर लो टेबल वेबल साफ कर लो अराम से बैठो ये नहीं कि इसी चीज़ को और चन बना दो अपनी पढ़ाई में माहूल बनाने में ही इतना टाइम लग टेलिफॉन पोस्ट इन वन मिनट इफ दे आर नौन तो बी 50 मिटर अपार्ट देन अट अट वट स्पीड इस ता ट्रेन ट्रेवलिंग वो ये बोल रहे हैं कि एक मिनट के अंदर वो 21 पॉल गिन सकता है और किनी भी दो पॉलो के बीच में जो डिस्टन्स है वो 50 मिटर का ह तो बताओ ट्रेन की स्पीड का है बंदा ट्रेन के अंदर बैठ तो यहां पर जो सबसे पहली मिस्टेक जनरली जो स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं वो ये मिस्टेक करते हैं कि कि इनी भी दो पॉलों के बीच में डिस्टन्स 50 मिटर का है उसने 20 पॉल गिने है तो टोटल 10 मिटर का डिस्टन्स है तो आप मैं बोलूंगा उसने दो पॉल गिने तो आप दो इंटू 50 कर दोगे क्या नहीं अगर दो पॉल है तो उनके बीच में जो गैप आता है वो एक बार आता है अगर तीन पॉल है तो गैप कितनी बार आ रहा है दो बार आता है एक दो अगर च यह ऐसी पहली भी है जो दादा अपने बेटे से पूछ लिए थे थे कि दो पोल के बीच में थे स्मिटर का गया पैर यहां बंदे ने खेत की बाउंडरी पर इस पोल का डे बताओ खेत कितना लंबा है इस टाइब से तो टोटल अगर उसने 21 पोल गिने हैं तो उनके बीच में जो गया पाया है वो 20 बार आया होगा तो नेट डिस्टन्स जो ट्रेवल किया गया है 21 पोल गिनने में वो इतना है 50 तो 20 इंटू 50 एंट डिस्टन्स है इतने डिस्टन्स को एक मिनट में ट्रेन ने ट्रेवल कर लिय लिया थीक है तो उसकी स्पीड कितनी है तो सेकेंड में कितने मेंDonuk रहे साठ सेकेंड में ट्रेवल कर लिया तो डिस्टन्स अपन डाइम मीटर पर सेकिंड में स्पीड आ गई लेकिन यह बंदे पूचरें किलोमेटर पर आर में तो भाई अठारा बुटे पांच से गुणा करतो दैट सिट कतम कि अमज़ में आगई बात 20 यह 60, 60 किलोमेटर पर आर डिस अप्शन होती आसान क्वेस्टन है तो इस तरह के क्वेस्टन बार बार कराने की ज़रूरत नहीं है एक बार आपकी नजर में मैंने डाल दिया है कि इस टाइप की जब सिच्वेशन हो तो ध्यान रहे ध्यान से आपने देखना है कि गैप कितन गंबार आ रहा है थोड़ा सा देखना क्या पता हो कैसी सिच्वेशन क्रियेट करते हैं ठीक है आई वोक ए सर्टेन डिस्टन्स एंड राइड बैक टेकि टोटल टाइम ओफ 37 मिनट मालो यह डिस्टन्स है यह बोल रहा है कि मैं डिस्टन्स को वोक करता हूं वोक करके जात हूं और वापीस आता हूं तो राइड करके आता हूं बोड़े पर राइड करके आता है बाइक पर राइड करके आता है तो 37 मिनट लगता है यह एक तरफ इस डिस्टन्स को वोक करने में और दूसरी तरफ राइड करने में टोटल कितना टाइम लग रहा है टोटल टाइम 37 minutes, simple, यह walking का time है, यह riding का time है, 37 minutes, I could walk both ways, दोनों तरफ walk, यानि कि अगर जाकर जाने में भी walking करे, आने में भी walking करे, तो दो time इस distance को walk करने का time है, 55 minutes, ठीक, how long would it take me to ride both ways, दोनों ways अगर मैं ride करूँगा, तो कितना time लेगा, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखो, मुझे निकालना है कि दोनों तरफ ride करे, यानि कि R plus R, तो मैं यह कर सकता हूँ, बहुत ही simple, उपर वाली situation को अगर मैं दो गुना करूँ, तो दो बार walking और दो बार riding का time आ जाएगा, आप बोलोगे, जी हाँ sir, और इसमें से अगर मैं निचे वाली situation घटा दूँ, फिकोज यहाँ पर दो बार walking का time है, तो दो बार walking के time में से, दो बार walking का time कट जाएगा और दो बार riding, यानि कि ride करते हुए जाने का, ride करते हुए आने का time पता लग जाएगा, जो हमें चीए हो, मिल जाएगा, अगर वो सिरफ यह पूछे कि sir, एक तरफ ride करके जाने का, time क्या होएगा भाई, दोनों तरफ का ना पूछे, जनरली वो दोनों तरफ का पूछता है, इस type के question में, आये हुए questions है, तो अब क्या कर शकते हो, देखें, देखो, उपर walking plus riding है, नीचे walking plus walking है, तो ये walking तो दोनों में common है, आप बोलोगे, जी हाँ sir, यहाँ पर जीतना time लगा, उतना ही time यहाँ पर लगा होगा, आप बोलोगे, जी हाँ sir, इन दोनों के बीच में जो difference है, वो क्यों आया होएगा, एक तरफ की riding और एक तरफ की walking में जो difference है, वो difference आया होएगा, तो देख लें दोनों के बीच का difference, तो दोनों के बीच का difference होजाएगा, जी, 15 में से 7 गए 8, और यह हो जाएगा, 4 में से 3 गए, 18, ठीक, clear, 18, 18 मिनट ज्यादा लग रहे हैं, अगर हम दोनों तरफ walking करें, 18 मिनट ज्यादा लग रहे हैं, लेकिन मुझे तो करनी है, राइडिंग, तो भाई, आप ऐसे कर सकते हैं, राइडिंग प्लस राइडिंग, इस राइडिंग की जगए राइडिंग रहेगा, तो कोई फरक ने आएगा, लेकिन जब walking की जगए राइडिंग होती है, जब walking की जगए राइडिंग होती है, तो 18 मिन एक तरफ का निकालना हूँ तो दो राइडिंग का 19 है तो एक राइडिंग का 19 बटे 2 राइडिंग का आ गया तो वोकिंग का भी आ जाएगा वो यहाँ पर आप सॉल करी सकते हैं दो वोकिंग का है एक वोकिंग का निकालो और वो घटा लो दो तरफ वोकिंग का पता है तो पचपन बटे दो कितना हो जाएगा 27.4 तो वोकिंग का 27.4 आ गया 37 में से वोकिंग का घटाओ गये तो सिरफ रैडिंग का आ जाएगा हां जी दो रैडिंग का पूछा है डबल कर देना तो सोल करने के कई तरीके हैं मैंने यहाँ पर आपको बता दिया सिच्वेशन यह देखो इसी चीज इसी अंडर्सेंडिंग के पर बेस्ट क्वेशन ए मैंन टेक्स 6 आर्स 30 मिनट्स इन गोइंग बाई साइकल एन कमिंग बैक बाई स्कूटर तो एक तरफ साइकल से एक तरफ स्कूटर से तो इन क्वेशन को हम कैसे करेंगे एकजाम में अगर हमें याद रहे गए तो वो मैं आपको बता रहा हम 6 आर्स 30 मिनट अगर वो दोनो तरफ साइकल पर जाता तो उसे 2 गंटे 10 मिनट का नुकसान होता अब नुकसान का मतलब क्या इतने कम टाइम में जाता ताइम के ट्रम्स में जब आप नुकसान देखते हो यार 2 गंटे खराब हो गए इसका मतलब भी है क्या 2 गंटे कम लगया 2 गंटे ज्यादा लगए ज्यादा लगए तो लोस्ट 2 गंटे 10 मिनट लोस्ट कर देता यानि कि इतने ज्यादा लगते तो 6 और दो 8 गंटे और 40 मिनट लगते है एक तो बिल्कुल बेसिक है कि दोनों तरफ साइकल से आने जाने के 8 गंटे 40 मिनट लग रहे हैं तो एक तरफ साइकल से आने जाने के 4 गंटे 20 मिनट इसका अद्दा एक तरफ से साइकल के आने जाने की वैल्यू यहाँ पूट करोगे एक तरफ से स्कूटर के आ जाएगी आप डबल कर दोगे क्यों कि उसने यही पूचा आएगा दोनों तरफ स्कूटर का यही वह पूचता है लेकिन हम एक्चुल में ऐसे नहीं करेंगे तो यह आप कर सकते हो समझ में आगया हम यह करेंगे जब इस तरह होगा इसको हम डबल करेंगे तो यह क्या आजाएगा दो तरफ का साइकल दो तरफ का स्कूटर दो तरफ का साइकल अगर में निचे वाल को गटा दू तो दो तरफ का स्कूटर बचेगा यह इसीएस्ट वे रहेगा तो इसका डबल क्या हो जाएगा इसका डबल हो जाएग repetitive type का question है इसलिए ऐसे करना अगर आप याद रुपोगे तो आपके लिए बहुत ही आसान रहेगा यह बताओ यह उसी type के questions में से है उने river q is the midpoint between two points p and r q जो है वो midpoint है p और r के बीच में the same bank of the river a boat can go from p to q and back in 12 hours एक boat p से q आ सकती है और वापिस आ सकती है बारा गंटे यानि कि मैं माल लेता हूँ इस तरफ नदीब है रही है इसी एक तरफ तो बाई रही होईगी p से q और वापिस आ सकती है बारा गंटे में यानि कि downstream गया upstream आया उसको बारा गंटे लग गए इस distance की बात करा हूँ p से q कितने distance downstream और upstream ठीक and from p2r in 16 hours 14 minutes p से r देखो मैंने ये किसी के लिए लिखा है कौनसे distance के लिखा है तरफ p2q लिखा है तो मैं p2q की terms में लिखना चाहूँगा p2r का मतलब है क्योंकि q midpoint है कि p2q downstream गया और p2q downstream गया यानि कि downstream प्लस downstream में कितना time लग रहा है उसको लग रहा है 16 घंटे 40 minutes मुझे निकालना है how long would it take from r2p r2p यानि कि upstream प्लस upstream इतने ही distance के लिए upstream प्लस upstream तो मैं क्या करूँगा उपर वाले को दो गुना करके नीचे वाले को घटा दूँगा 12 दूनी 24 24 गंटे में से घटा देंगे 24 गंटे में से एक घंटा मैंने अलग ले लिया उसे एक गंटे में से 40 minute घटाए तो 20 minute हो गए यहाँ पर बचगे 23 गंटे 23 गंटे में से 16 गंटे घटाऊंगा तो 7 गंटे 7 गंटे 20 minute that is option D एक तो आप ऐसे कर सकते हो दूसरा आप कैसे कर सकते हो मेरे भाई P2R जाने में उसे लगे है total 16 गंटे 40 minute तो 16 गंटे 40 minute P2R जाने में लगे हैं और एक ही तरफ हो जा रहा है तो P2Q जाने में उसे लगे होंगे 8 गंटे 20 minute ऐसे जाने में P2Q मैं P2Q में interested हूँ और P2Q जाकर वापस आने में उसे लगे थे 12 गंटे जाकर वापस आने में तो जाने में 8 गंटे 20 minute लगे तो आने में 12 गंटे में से इसको गटा दो और जब भी आप ऐसे गटा रहे हो तो आप क्या करोगे आप इस में से एक गंटा अलग ले लोगे ठीक है तो उसे एक गंटे में से 20 मिनट गटा ओगे 40 मिनट और 11 में से 8 गए 3 या फिर आप क्या करशकते हो जैसे हम decimal में करते हैं 8 की वजाए 9 गटा दो 12 में से 9 गए 3 और फिर इसको 1 गंटे में से गटा दो एक बड़ा गटा के बाकी बचे खुचे को 1 गंटे में से गटा जिया तो Q से P आने में 3 गंटे 40 मिनट इतने distance के लिए आर शे पी डबल दिस्टेंस है 6 गंटे 20 मिनट यानकी साथ गंटे 20 मिनट इनकी अपिशन धी ठीक क्लियर है बताओ excluding stoppages the speed of a train is 50 km per hour and including stoppages it is 40 km per hour पहले में आपको situation बता दूँ कि अगर excluding stoppages अगर train चलती रहे रुके इना रुके इना तो उसकी speed है 50 km per hour तो इससे हमें क्या पता लग रहा है इससे हमें पता लग रहा है कि train की speed क्या है जब वो चलती है तो speed क्या है 50 km per hour की speed से train चल रहे है including stoppages अब कहीना कहीं पर actual में practically तो train रुकेगी अजी सर रुकेगी कहीं पर 5 मिनट के लिए रुकेगी कहीं पर एक मिनट के लिए रुकेगी ठीक है तो जब उस time को count किया गया तो total वो एक गंडे में 40 km क्यों travel कर पाई क्यों सर क्यों कहीं रुकी होगी कम distance travel कर ही पाईगी तो अगर stoppages के time को अभी include कर दें तो उसकी speed इतनी आ जाती है average speed क्या होते है total distance upon total time उसको time ज्यादा लग गया ना तो बिल्कुल practically आपने इसको देखना है ऐसे question को कुछ भी रटनानी है कि भाई अगर आपको किसी भी चीज की speed जाननी है तो आप stoppages को include करके जानोगे exclude करके actual में speed की चीज कितनी speed पर move कर रही है तो stoppages को exclude करोगे कि भाई एक बार हटाने रुकने के time को हटाओ यह देखो यह चलती कितनी speed से है अच्छा एक गंटे में 50 km चली जाती है तो इसकी speed कितनी है 50 km परार अब रुकेगी तो time ले लेगी ज्यादा तो train की speed को यह represent कर रहा होता है कि एक गंटे में 50 km जा सकती है कोई भी उसे ना चेड़े तो एक गंटे में कितना जा सकती है यह एक गंटे में 50 km जा सकती है लेकिन वो एक गंटे में गई कितनी एक गंटे में 40 किलोमेटर गई अगर कोई उसे ना रोकता तो वो 50 किलोमेटर चली जाती उसे रुकना पड़ा तो 40 किलोमेटर गई तो कितने किलोमेटर नहीं जा पाई सर वो 10 किलोमेटर नहीं जा पाई तो 10 km कितनी देर में जा सकती है सर इस speed से चेक करेंगे इस से मेरे भाई speed तो यही है यह तो stoppage को include करके थी यह कोई actual speed थोड़ी है कि वो कितनी speed से move हो रही है रुकने के time को मिला कर ऐसे कम हो गई actual speed तो यही है यह गंटे में बिना रुके 50 km जा सकती है तो यहां पर इस question को करने के लिए सिरफ और सिरफ थोड़ा सा दिमाग लगेगा time बिलकुल भी नहीं लगेगा अगर इस 40 की जगह में 30 km परार कर दूँ मेरे भाई तो देखो अभी तुरंत करते हैं इसको कि एक गंटे में 50 km जा सकती है लेकिन 20 km कम जा पाई क्यों क्योंकि 20 km जितनी देर में जाती है उतनी देर रुकी होगी तो हमें सिरफ देखना है 20 km कितनी देर में जाती है 50 km जाने में लगते है 60 मिनट तो 1 km जाने में लगेंगे 60 पटे 50 मिनट और 20 km जाने में लगेंगे इतने मिनट गतम यह answer अगर यहां पर 30 होता तो आप सिरफ इतना लिखो गए exam एंसर है clear है भाई इतनी समझ डवलप करनी पड़ेगे अब यह पता हूँ और यह questions आ रहे है एक्जाम में सारे ही आ रहे हैं सारे रिलेवेंट है excluding stoppages the speed of a bus is 80 km पर अगर कोई उसे ना रोके वेचारी को तो यह गंटे में 80 km चली जाए और आप यह माल लियागरो बीच में stoppages तो कहीं आएंगे आप यह माल लियागरो यह एक बार ही रुकी वो चल के बस आखिर में रुक गई वो 80 km जा सकती है आप यह माल लियागरो जब वो रुकी थी तो सबसे end वाले stoppages पर ही रुकी ठीक है उसका stoppage सबसे आखिर में आया या पहले आया पैसे माल लो तो आप यह बोलो कि वो 60 km चल के रुक गई रुक गई यहीं पर इसने stoppage ले लिया पूरा बीच में कहीं नहीं लिया एक गंटे में 80 km जा सकती थी जा पाई 60 km तो कितनी देर रुकी कि 12 km और चली जाती ना रुकती सोरी 20 km और चली जाती ना रुकती तो तो 20 km कितनी देर में जाती है यह 80 km में लग रहे है इसको 60 पैन उठाने की ज़रूत नहीं है और उप्शिन भी ठीक है ठीक है यह बताओ है यह फारमर ड्रेवल्ड डिस्टंस ऑव 61 km इन नाइन आर्श शिक्स्टि वन के डिस्टंस उसने नौ घंटे में ट्रैवल कर दिया और पार्टी ऑन फुट पार्टी करता हूँ आ जारारा था फुटपर एक पार्टी कि ज़गा पार्टली आएगा ठीक एल आएगा इसम पार्टी गया धा रही है, अरधार डारट दारट ऑफ़ खोर किलमेटर पर रार, अरधार इडरट ली और बास्टी सिटुएशन है, 61 किलमेटर जाने में 9 गंटे लग गए, कुछ देर पैदल चला, कुछ देर, cycle पर चला, pedal पर चला तो 4 की speed पर, cycle पर चला तो 9 की speed पर पताओ पैरों पर कितनी देर चला, तो पैरों की speed कितनी है, 4 options check करेंगे 4 से divisible check करूँगा सबसे पहले, आया हुआ question है, option A check करूँगा मैंने मान लिया, 16 किलोमेटर पैरों पर चला, 4 की speed से, तो कितने घंटे लगेंगे, 4 घंटे बाकि कितने किलोमेटर बच गए, तो टोटल 61 किलोमेटर थे, 61 में से 16, 6 और 1 में 5, 9, 5, 45 बचेगा number system में concept कराया है क्या नहीं, एक 6 और इसका reverse 6, इनके बीच में डिफरेंस कितना होता है, 9 in 2 difference of digits, 9, 5, 45 ऐसे भी calculation यूज कर सकते हैं कई बार, bicycle पर 45 किलोमेटर चला, तो bicycle पर उसकी speed कितनी थी, 49 थी, कितना time लग जाएगा, 5 घंटे या पूरा time satisfy हो रहा है, हाँ जी सर 5 और 4, 9 घंटे, यानके यही option है, अगर 16 end में भी दिया होता तो पहले किसको check करते है, 16 को check करते है, क्यों, क्योंकि यह सारे 4 से divide नहीं हो रहे है simple, क्या 4 से divide होने वाला ही answer होएगा, 95% plus हा answer होएगा, अदरवाई जंबाकी भी check करेंगे, possibility इसके ज्यादा पहले इसको check करेंगे, बाकी बाद में check करेंगे फिर उसके बाद किसको check करेंगे, इसको check करेंगे, फिर इसको फिर इसको, ऐसे गंदे option को बाद में, ठीक है, clear है तो हम इसको number one option से कर सकते हैं, किसी और तरीके से कर सकते हैं क्या, बिल्कुल basic वेसे भी कर सकते हैं, कैसे कि मालो foot पर वो f km गया, f divided by 4, इतना time लगा होगा, और bicycle पर वो गया होगा, 61 minus f, foot पर f km गया, तो total 61 km है, 9 km की speed से, और total time लगा, लेकिन हम ऐसे नहीं करेंग, ऐसे नहीं बताऊंगा, कोई और तरीक का, ये नहीं कोई और तरीक का, कोई और तरीक का कई से कर सकते हैं, एक त हाँ, उससे भी कर सकते हैं, देखो, देखो, ये कुछ गंटे, ये कुछ गंटे, 4 km पर आर की speed पर चला, यहांसे समझ लिजेगा, ये मैं उस तरीक के से बता रहा हूँ, जैसे कुटे और बिलियों को हम bread बाट रहे थे, आपको अगर ध्यान हो तो, allegation के अंदर, या फिर ह हैं, कितनी गाए हैं, उनके पैर बाट रहे थे, जिसको कम मिला, उसको हमने पहले दे दिया, तो कुछ गंटे जब ये चल रहा था, तो हर गंटे में 4 km पर आर तो ट्रेवल किया, जी हां सर, यहां पर 4 प्लस 5, यहां पर 5 km पर आर एक्स्रा ट्रेवल किया है, बट हर गंट गंटे में बंदा 4 km तो गया ही है, आप बलोगे जी हां सर, और से बोलो ना फिर, ठीक है, तो टोटल 9 घंटे चला, तो 9 चोके 36, तो 36 km तो इसने टै कर लिया होएंगे, 4 की स्पीड चाहिए, टोटल इसने किया है, 16, तो एक्स्ट्रा कितना हुआ, 11 में से 6 गए, 5, 5 में से तीन गए, दो, यह 25 किलोमेटर, 25 किलोमेटर एक्स्ट्रा क्यों हुआ, क्योंकि यहां पर यह 5 किलोमेटर एक्स्ट्रा भी है, स्पीड, यह हमने गिनी नहीं है, तो देखता हूँ, अगर यह वाली स्पीड है, डिस्टेंस बटे, 5 किलोमेटर पर आर, और इसने एक्स्ट् ट्रैयोल कर लिये इसने 5 घंटे 5 घंटे हैं यहाँ पर टाइम फृसिक्टीर सब्सक्राइब खंटे नोमेशिक्टीर चलाए उसने क्या पूचाय है फूच्टीर एक और क्रेस्टान हो अब को बता रहां मेरे भाई allegation allegation कैसे लगा सकते हैं time speed and distance में तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी क्या allegation और weighted average के अंदर दो चीज़े होती है एक तो होती है quantity जो average को represent करती है एक represent करती है number को या फिर size of group size को एक बार फिर से बता देता हूँ उसी चीज़ को जो मैं पहले बता चुका हूँ जैसे अगर मैं आपको एक बात बलूँ यह है class 1 यह है class 2 यह है class 3 इसके अंदर जो average weight है बच्चों का average weight यहां पर 20 kg है यहां पर 30 kg है बहुती हलके हलके बच्चे हैं यहां पर 10 kilo है पैदा होते स्कूल में भेज़ दिये गए है 10 kilo और यहां पर है number of student यहां पर कितने student है भाई 15 student है यहां पर 20 student है यहां पर 10 student है तो weighted average कैसे लगाते हैं यह quantity represent करती है average को मैं assume कर रहा हूँ कि आपको weighted average and allocation आता है पहले देख चुके हो यह quantity represent करती है number of student यहां कि size को कि कितने बंदे है class 1 में कितने बंदे है class 2 में कितने size यह group कितना बड़ा है तो क्या है यह average को denote करती है यह size को इसका हम ratio ले सकते हैं हमेशा कभी भी exact यहां पर हमें use करने जरूरी नहीं होती है quantity और weighted average लगा सकते है 3 into 20, 4 into 30, 2 into 10 तो time and distance पर हम weighted average कैसे लगा सकते हैं आपको average speed में बता चुका हूँ तो यह size को represent करता है आर्ष average को represent करती है speed कि speed कितनी है क्यों represent करती है average weight का मतलब है कि जब सारे weight को बाटा गया तो 20 kilo per student आया यहां पर average का मतलब है जब सारे kilometers को time में बाटा गया speed क्या होती है कि एक गंटे में कितने kilometer चले तो kilometer per hour सारे kilometers को hours में बाटा गया माल लो एक बंदे ने डेड़ सो kilometer चल दिये 30 गंटे में तो मैंने हर गंटे में कितने kilometer आएंगे 5 तो 5 kilometer पर hour जब सारे kilometers को गंटे में बाटा गया average ही तो है उनने average कितने kilometer आया भाई ऐसे सारे गंटों को बुलाया है मैंने सारे गंटे इदे रहो 800 kilometer बाट रहा हूं सब के इससे में कितना आया तो size को क्या represent करेगा फिर गंटे hours time ठीक ऐसे ओके जब हम वो लगाते हैं क्या वो allegation allegation जब हम लगाते हैं तो यहां पर हम लिखते हैं एक class का average weight है 20 kg एक class का average weight है 30 kg जब दोनों को mix कर दिया गया तो average weight है 23 kg तो number of student का ratio बताओ class one और class two में तो आप ऐसे करते हो क्या 7 और ऐसे तीन इन का difference अगर इस class में 7 student है तो इसमें 3 है तो यहां पर मैंने क्या लिखा यहां पर sir आपने लिखा है average weight यान कि कौन सी quantity लिखी है average लिखी है या size sir average लिखी है यहां पर क्या लिखा है sir average लिखी है यहां पर क्या लिखा है यहां पर पहले group की average दूसरे group की average यहां पर sir total सब को मिलाने के बाद average लिखी है यहाँ पर क्या लिखा है यहाँ पर size का ratio लिखा है size number of student का ratio तो नीचे क्या आता है size तो ऐसे time and distance के अंदर अगर allocation लगाओगे यहाँ पर क्या लिखोगे average average यहाँ कि speed कुछ गंटे तक इतनी speed पर कुछ गंटे तक कितनी speed में overall इतनी speed में सारे गंटों में तो यहाँ पर क्या आएगा, आर्श का रिश्यों आएगा, ताइम का रिश्यों आएगा, यहाँ पर होएगी, स्पीड 1, यहाँ पर स्पीड 2, यहाँ पर एवरेफ स्पीड, ऐसे ऐलीगेशन लगाऊगे, तो T1 T2 आ जाएगा तो इतनी स्पीड तक कितने टाइम तक चला कई बत्चों को लगता है डिस्टंस का रिश्यो आएगा वो गलत है टाइम का रिश्यो आएगा ये बस मैं बताना चाहरा था क्यों आएगा ये भी बता दिया लोजिक अब भी ना समझ मैं है तो दुबारा द देखोगे फिर भी ना समझ मैं फिर आपको रटना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही बेसिक वेसे बता दिया है ठीक है तो अब करूं तो भाई कुछ गंटे ये कि स्पीड से चला सर कुछ गंटे चला है 16 किलमेटर पर आर की स्पीड से ठीक है अर्चीनियस कुछ गंटे चला सिर्णा है 9 किलमेटर पर हार की स्पीड से सर अबर ओरल कितनी स्पीड से चला ओवर ओरओ सर 61 किलमेटर नो घंटे में कवर किया है तो मैं स्पीड पूछ रहा हूं ये क्या बतार्यों स्पीड क्या होगी डिस्टेंस अपॉन टाइम मिलन 2 न 1 यानि कि सिक्षी1 बाइन 9 कि मूरी जरुनि pledge मैं अब जो भी रेश्यो आएगा वो रेश्यो की कितने गंटे कि शार कि शुट से चला कि य कितने गंटे कि सफिट से लेकिन यह बटे में नो है तो क्योंना गुणां कर दें को दो न Lazloke 36 दूसरे रिंग से तो 81 और 61 में कितने आफ रख है 20 का 36 और 61 में 11 में से चाहे गए 5 5 में 3 गए 2 25 का पांचो के 20 पांचो 25 ये किसी का रेशो है टाइम का स्पीड के उपर एलिकेशन लगाई तो टाइम का तो टोटल वो कितने घंटे चला है सर वो तो 9 घंटे चला है रेशो में भी 9 है एक्चु टोटल वेल्यू है च्यार गंटे चला च्यार की स्पीड से 5 घंटे चला नो की स्पीड से अब यहां पर स्पीड को 36 और कैसी मतमाले न यह तो हमने क्वेशन को इजी बनने के लिए किया था तो पैरो पर कितनी देर चला च्यार चोके 16 किलमेटर सर पैदल कितनी देर चला पांस ने में 45 किलमेटर भाई ठीक है अब एक चोटी चीज बताओ देखो यहां पर हमने एक और चीज की है यह जम्मा ने सबको 9 से मिल्टिप्लाई किया यह है च्यार किलमेटर पर आर और वैसे एक्चुल में 9 क्या है 9 है पूरी जरनी का टाइम तो अगर यह पूरी जरनी पर 4 की स्पीड से चलता तो 36 जाता जी हां पूरी जरनी अगर 9 की स्पीड से चलता बाइसीकल पर तो 9 ने में कैसी कलमेटर जाता आंजी सर पूरी जरनी इसने वैसे डिस्टन्स कवर कितना किया है इसके उपर एलिगेशन लगाएंगे तो यह डिस्टन्स हो गया यह डिस्टन्स हो गया फिर भी टाइम आया है लेकिन यह डिस्टन्स कैसा है पूरे के पूरे 9 घंटे अगर इस स्पीड से चलता एक हिसाब से हुआ क्या है मैं यह आपको बताना चाहरा हूं यहाँ पर S1 यहाँ पर S2 थी, Speed 1 थी, Speed 2 थी और यहाँ पर थी Average Speed जितने घंटे की पूरी जर्नी है तो मैंने किया क्या मैंने सब को पूरे पूरी जर्नी जितने घंटे की है उससे Multiply कर दिया तो Alligation के अंदर तीनो values को एक value से Multiply कर शकते हैं कि नहीं सर कर शकते हैं ratio पर तो कोई फरक न कन्फ्यूज हो सकते हैं तो आपके लिए खुर्षकबरी है कितना जुरूरी भी नहीं है Speed वाला सीख लो more than enough दूसरे की जुरूतनी है ठीक clear है अब यह करके बताओगे मज़े कि man traveled a distance of 80 km in 7 hours साथ गंटे में 80 km का distance travel कर लिया पार्टली फुट पर गया तो फुट पर गया तो 8 km पर आर की स्पीड थी जब साइकल पर गया तो 16 km पर आर की स्पीड थी तो पैरो पर कितनी देर गया तो पैरो पर 8 की स्पीड से गया पहले कौन सा option शेक करूंगा सर जो 8 स डिविजेबल है जाने की 32 फिर अड़तालीस अगर वो फुट पर 32 km गया है भाई पैरो पर 32 km गया है स्पीड कितनी है आठ तो उसको लग गया होंगे च्यार गंटे बाकी कितना डिस्टेंस बच गया टोटल है 80 80 माइनस 32 सर 48 थेंक्स 48 कितनी स्पीड पर गया सर 16 km पर आर 16 48 तीन गंटे टोटल कितना टाइम लगा मेरे भाई 7 गंटे कितना है साथ गंटे यह मैंने सैट नहीं किया आपके एक्जामिनर के क्वेस्टन है ठीक है तो पहला यह उप्षिन उत्तरा रहा है एक्जामिनर नहीं दिये अगर मालो पहले 48 होता 32 लास्ट में भी होता तो पह देखो वो कुछ गंटे 8 की स्पीड से गया है कुछ गंटे 16 की स्पीड से गया है तो 8 की स्पीड से तो गया ही है हमे शाहन जी यहाँ पर जब वो 16 किलोमेटर गया तो 8 प्लस 8 हैसे मान सकते हो आठ के लावा 8 एक्स्ट्रा भी गया है ठीक है अगर वो 8 की स्पीड से जाता साथ गंटे तक आट की से ही जाता इसी कान 24 किलम्टर की जरनी ते हुई है अभी पता लग जाएगा जी तो 27 किलम्टर की जरनी तैय हुई है 8 की स्पीड से 8 तीज़ 23 गंटे तक चला आई है यह भाई साब 3 गंटे तक चला है तो यह 8 किलम्टर पर आ रहा है याने कि इस 16 किलम्टर पर आर की स्पीड पर यह 3 गंटे तक चला है टोटल यह 7 गंटे चला है साथ में से तीन गए चार जार गंटे पहर उपर चला है अब एलिगेशन से करूँ देखो आठ की स्पीड रही कुछ गंटे कुछ गंटे 16 की स्पीड रही ओवरॉल साथों के साथ गंटे कितनी स्पीड रही साथ गंटे में सी किलमेटर कवर कर दिया असी बटे साथ लेकिन यह तो सोल होगा नहीं मतलब कि कैलकुलेटिव हो जाएगा सब को साथ से मिल्टिप्लाई कर दूँ तातो आठो चपन सोड़ा साथ एक सो बारा ठीक यहां पर हो गया असी एक सो बारा और असी यह कितना हो जाएगा जी बतिस और चपन में से असी गए चारी असी में से चपन गए चोबीस रेशो निकाल लो आठ चो के बतिस आठ तीचोबीस रेशो के अंदर यह टाइम का रेशो आएगा कितने गंटे इस स्पीड से चला कितने गंटे इस स्पीड से तो actual में time कितना है च्यार और तिन 7 रेशियो में भी 7 यानि कि यही actual time है रेशियो वाली value ही actual value है 4 गंटे तक यह चला है पैरो पर 8 की speed से तो 8 चोके 32 32 किलामेटर कवर कर दिया होगा यही पूछा है कर दोगे की नहीं कर दोगे इस question को अब भी नहीं करोगे कब करोगे बताओ अधिकारी travels 600 किलामेटर to his house partly by train and partly by car he takes काफी मज़ेदार question आपको मज़ा आजाएगा करने में he takes 8 hours if he travels 1 किलामेटर by train 600 किलामेटर गया है वो अपने house पर कुछ distance उसने train से किया कुछ उसने car से किया he takes 8 hours if he travels 1 किलामेटर by train अगर वो train से 120 किलामेटर ट्रेवल करता है और car से कितने बक्की का car से तो 600 माइनस 120 चर्षवसी और 480 किलामेटर कार से ट्रेवल करता है तो उसे टोटल 8 गंटे लगते हैं ध्यान से देख लीजिएगा ठीक है he takes 20 minutes more if he travels 200 किलामेटर by train अगर वो train से 200 किलामेटर ट्रेवल करें तो train से 200 किलामेटर ट्रेवल करने का क्या मतलब है अभी train से कितना कर रहा है तो 200 कब करेगा जब car के 80 किलामेटर चीन कर मैं train को दे दूँगा यहाँ पर car से 400 किलामेटर कवर करवा रहे हैं तो उन्हें बहुला नहीं यार car से 400 किलामेटर नहीं करवाएंगे तो इसको अपने 80 किलामेटर दे दे यानि कि यहाँ पर 200 किलामेटर ट्रेन से कवर करें 400 किलामेटर कार से अगर मैं कार के 80 किलमेटर चीन कर ट्रेन को दे दूँ अगर मैं कार के 80 किलमेटर चीन कर ट्रेन को दे दूँ इंपेक्ट क्या रहा है तो इंपेक्ट ही आ रहा है तो उसको 20 मिनट ज्यादा लग रही है यानि कि अगर मां 80 km को यहां से यहां shift कर दूँ तो 20 मिनट ज्यादा लगेंगी यानि कि 80 km को यहां से यहां shift कर दूँ तो 20 मिनट कम लगेंगी exactly उससे उल्टा प्रोसेस कर दूँगा तो उल्टा रजल्ट आएगा अब देखते हैं उसने पूछा क्या है find the speed of the train in kilometer per hour train की speed बतानी है तो जब भी आपको train की speed बतानी है तो हम क्या करेंगे हम सारे distance को train को दे देंगे ठीक है हम सारे distance को train को दे देंगे तो यहां से 80 kilometer इधर देने में 20 minute बढ़ जाता है time 80 का कितने गुना है 460 तो उसी में सारे distance इसको देना चाता हूँ तो अगर मैं सारा distance इधर दे दूँगा 80 kilometer सरकाने में 20 minute time बढ़ रहा है 80 का 6 गुना सरकाने में 20 का 6 गुना 20 का 6 गुना कितना होगा 120 minute time बढ़ जाएगा अगर सारा distance train करेगी तो इस से 20 minute नहीं 20 का 6 गुना time बढ़ जाएगा 80 का 6 गुना सरकाने अगर सारा distance में train से करवाऊँगा तो 20 minute का 6 गुना कितना है 120 minute यानि कि 2 गंटे यानि कि कुल मिलाकर 10 गंटे लग जाएगा अगर मैं सारा distance train से travel करवाऊँगा तो सारा distance कितना है train को 600 kilometer कवर करने में 10 गंटे लग रहे हैं यानि कि train कि speed कितनी है 60 km पर अगर यहीं पर car की speed पुची होती तो number 1 car की speed पुची है तो आप train की speed निकाल कर भी car की निकाल सकते हो कैसे सर train 60 km गंटे में कवर करती है तो 120 km तर 2 गंटे में total 8 गंटे लगे हैं तो tension लेनी नहीं है ऐसे और भी question कर रहे है tension नहीं लेनी pension लेनी है अलाकि new pension scheme आई है तो pension अजीब तरीक के से मिलरी है government employees को तो ठीक है market के हिसाब से मिल जाएगी a man travels 450 km to his home partly by train and partly by car he takes 8 hours 40 minutes if he travels 240 km by train अगर वो train से 240 km चलता है और बाकी का car से तो total है 450 450 minus 240 कितना हो जाएगा जी 210 अगर 210 कार से करता है 240 train से तो उसे time लग रहा है 8 गंटे 40 minutes he takes 20 minutes more if he travels 180 km by train अगर वो train से 180 km travel करे याने कि उसने क्या क्या यहाँ का कुछ distance इसको पकड़ा दिया कितना पकड़ा दिया 240 में से 180 गटा ना 60 60 km इसने वहाँ सरका दिये अगर मैं 60 km यहाँ सरका दूँ तो 20 minutes ज्यादा लिख रहे है ऐसे लिख लेना उधर 60 सरकाने पर 20 minutes ज्यादा लग रहे है the speed of the car अब car की speed बतानी है result 2 का है equation पूछा गया exactly तो मैं सारी चीजों को वहाँ सरका दूँगा जी हाँ सर तो वहाँ 60 km सरकाने से 20 minutes बढ़ जाएगा यहाँ पर टाइम तो टाइम कितना बढ़ जाएगा 20 का चार गुना यहने की 80 minutes 80 minutes जोड दो अगर 40 distance car को दे दिया तो यह time लगेगा 80 और 40 minutes कितने होते हैं 120 minutes यहने की 2 गंटे 8 और 2 10 गंटे लगेंगे अगर 4050 km कार अगर कवर करेगी तो 10 गंटे में कवर करेगी यहने की 45 km पर आर स्पीड है अब आप ट्रेन की भी बता सकते हो सर अगर यह इधर से इधर सरकाते तो यह थोड़ा सा फ्रेक्शन में हो जाता 60 का 60 का 60.3 गुना हो जाता यह तो अब क्या किया अगरो 60 का जो multiple है उसका काम कर रही है अगरो बाद में निकाल लिया अगरो कार की वह भी कोई दिक्कत नहीं है यह फिर शाड़े तीन गुना कर लेते हैं आपकी मर्ची यह बताओ अगर ट्रेन से 120 क्लमेटर करें यहान कि 40 क्लमेटर करें तो टोटल टाइम लग रहा है जी 11 हाँ it takes 40 minutes more if 200 km are covered by train अगर train से 200 km cover करें यानि कि यहां से यहां पर उठा कर दे दे 80 यहां से यहां पर 80 km उठा कर दे देगा किदना टाइम लग रहा है 40 minutes more 40 minutes ज्यादा लग रहे हैं भाई ठीक है इधर 80 km देने में कोई दिक्त नहीं है जो भी 80 का अच्छा खासा मल्टीपल है मैं उसको सरका हूंगा 120 80.5 गुना मैं इसको नहीं सरका हूंगा तो देखो यहां से यहां 80 सरकाने में 40 minutes हो जाएंगी 80 का कितने गुना है अगर मैं सारे को सरकाना चाहूं तो आप बोलो कि सर 6 गुना है 40 का चाहूंगा कितना हो जाएगा 40 minutes है और 240 minutes 240 minutes का क्या मतलब है सर 4 गंटे 4 गंटे हो गए न यानि कि total 15 गंटे लगेंगे अगर सारा distance train को देदू तो 15 गंटे लगेंगे सारा distance है कितना सर 600 है 15 गंटे में cover कर रही है यानि कि 40 km per hour train की speed है ठीक 40 km चलने में एक गंटा लग रहा है 120 km चलने में तीन गंटा तो अगर यहां पर तीन गंटा लग रहा है तो total 11 गंटे है 11 में से 3 गंटे 8 गंटे यहां लगे होंगे 306 km ट्रेवल करने में 8 गंटे है यानि कि 8 चिकरता लिए 60 की speed कार की speed 60 की है ट्रेन की speed 40 की है 2 is to 3 रेश्यो है अपने एक्जाम में पूछा गया question है ठीक क्लियर है किस तरह के question गलत करो गया अगे यह देखते हैं इस टाइप के question और कर लेते हैं ठीक है फिर अगले लेक्षर में करेंगे समझो एक बार इसको खुद करने कोसिस करो बस इस स्टार्ट फ्रोम इबस टर्मिनल यह दिखने में भयानक लगता है कुछ सेगेंड का question होता है ठीक है अब बीस सेगेंड मैक्स अतम और पढ़ने के time को include करके बोल रहा हूं ठीक है अभी करके दिखाऊंगा टाइन समतलों सुनने में ऐसा लगता है लेकिन एक बार आपको situation समझाऊंगा situation आपको अच्छे से समझनी है ताकि बाद में कभी भी question मिल से तो इजली कर पाएं बस इस स्टार्ट फ्रोम में बस टर्मिनल विदे स्पीड ओफ और यहां पर में आपको situation समझाऊंगा रंगीन त्रीक कैसे समझाएंगे अच्छे येलो बाद में स्क्रीन को फिर से काली कर दूँगा मैं एंसा मतलों बस इस स्टार्ट फ्रोम में ब कोई बस टर्मिनल है वहां से बस इस तो है वो 20 क्लाटर पर आर की स्पीड पर चल रहे हैं हर 10 मिनट में बस चल और रहे हैं पर लेकिन उसको आठ मिनिट के इंटरवल पर बस इस मिल रही है ऐसा क्यों है क्योंकि वह वहाँ पर खड़ा नहीं है वह बस इसकी तरफ चल रहा है तो एक बार इस सिच्वेशन को समझते हैं देखो मालो यह उस बस टर्मिनल से यह बस गई एक्जेक्ली इसके कितनी देर बाद दूसरी बस आएगी दस मिनट बाद यहां पर यह बस है यह बस एक्जेक्ली उस बस से कितनी देर बाद होगी सर दस मिनट बाद चली होगी हां जी तो ये बस exactly इसी जगह पर 10 मिनट बाद पहुँच जाएगी 10-10 मिनट के गैप पर चल रही है बस इस 10 मिनट बाद निकली थी अगली बस हर जगह 10 मिनट पहले पहुँच रही है क्योंकि 10 मिनट पहले निकली थी और अजियूम हम कर रहे हैं कि speed uniform है clear है तो अभी ये जो बस है इसके पास एक बंदा खड़ा है अभी ये जो बस है इसके पास एक बंदा खड़ा है तो ये बंदा अगर यहीं पर खड़ा रहे मेरी बात को धेंसे सुनिएगा वो बंदा अगर यहीं पर खड़ा रहे है तो ये बस इस बंदे को कब मिलेगी सर 10 मिनट में मिलेगी क्योंकि वो बस जहां पर है वहां पर अगली बस 10 मिनट में पहुँच जाएगी अगली बस फिर 10 मिनट में पहुँच जाएगी बस इस 10-10 मिनट के गैप से चल रही है अगर कोई इंसान खड़ा रहे उसके मन में श्यानती हो थोड़ी बहुत तो उसको 10-10 मिनट में बस मिलती रहेंगी 10-10 मिनट की सर्वीज है जी बस कैसे माल लेकिन ये बंदा है क्या हुआ तो अब ये चीज क्लियर है कि बस यहां से लेकर यहां तक 10 मिनट में पहुँच सकती है ये क्लियर अपने दिमाग में ये क्लियर रखो ठीक है समझने के लिए कि बस यहां से यहां तक 10 मिनट में पहुच सकती है तो उस बस को निकाल देते हैं तो बस यहां से यहा अब वो बंदा वहाँ पर रुका नहीं, यह बस भी चली वो बंदा भी चला, दोनों चले, तो दोनों बीच में कहीं न कहीं पर मिले, मालो यहाँ पर मिले, तो ध्यान से देखेगा, तो बस इस बंदे को कितनी देर में मिली, सर बस इस बंदे को आठ मिनट में मिली, तो अब बंदा यहां पर था, इसको यह बस अभी-अभी मिली थी, और यह चल रहा है, तो क्या हुआ? आठ मिनट में मिले, यानने कि अब मेरी बात को ध्यान से सुन लिएगा, question solve हो गया, यहां से लेकर, यहां तक, यह बस कितनी देर में जा सकती है, सर आठ मिनट में, ठीक है, और बंदा यहां से लेकर, यहां तक कितनी देर में आ सकता है, सर आठ मिनट में, जब यह बंदा यह यहां पर थी दोनों इकठे चले थे आठ मिनट में मिले यहनि कि इस पर्षन को यहां से यहां तक आने में आठ मिनट लग गए और इस बस को यहां से यहां तक जाने में आठ मिनट लग गए जी हां हमें एक और बात पता है कि बस यहां से लेकर यहां तक 10 मिनट में जा सकती थी तो यहां से यहां तक 8 मिनट में आ गई तो आगे का जो डिस्टंस है बस जो हो 2 मिनट में कवर कर सकती थी तो डिस्टंस तो सेम है भाई यहां से लेकर यहां तका distance वही है बस ने दो मिनट में किया बंदे ने आट मिनट में किया बंदे ने च्यार गुना टाइम ले लिया तो speed कितनी होएगी वन फॉर्थ होएगी बस की speed 20 है बंदे की speed 20 की वन फॉर्थ है पांच खतम कुछ लिखना पड़ा नहीं इन questions को आप ये चोटी सी line बना के ये फिर बिना line बना के mentally within seconds कर सकते हो ऐसे ही दो तिन questions और समझाओंगा क्या होएगा ये सारे within seconds आप करने लग जाओगा लेकिन basic situation को एक बार समझना पड़ेगा वहाँ पर time देना पड़ेगा नहीं clear है ये बात समझ में आगई और हमेशा ये नहीं होएगा कि बंदे को च्यार गुना time लगा कभी-कभी बंदे को हो सकता है साधे 3 गुना time लगे कभी-कभी 4 बटे 3 गुना time लगे एक और तरिके से हम इनको करश रखते हैं क्या कि same distance को cover करने में जो time है ये bus है और ये man है bus को time लगा 2 minute man को time लगा 8 minute time का ratio 1 is to 4 है तो speed का ratio 4 is to 1 होएगा तो वो इन में से किसी एक की speed दे देगा क्योंकि हमेशा values ऐसी नहीं होएगी क्लियर ये बात समझ में आगी अब मैं अगले question की तरफ जाऊंगा फिर शे black and white हो जाते हैं ये next question है ये बताओ बताओ उसी तरीके का question है अब की बार बस नहीं है बस कुछ और है तो इस question को normally को इस student देखिया तो डर जाएगा द्रवाद ये कुछ साइगिड का question है तो हुआ क्या देखो तू गनसार fired from same place at an interval of six minute दो तू गन थोड़ी चलो दो गन fire की होएगी वैसे दो bullet fire होएगी same gun से चलो जो भी है इनके पास गन जादा होएगी तो इन्होंने क्या किया मालो मैं यहाँ पर जाँ मैंने यहाँ पर दो गोलियां चला दी फिर एक और डिश क्याँ चै मिनट के बाद मैंने चलाई तो जब मैंने पहली गोली चलाई आवाज चारो डारेक्शन में जाएगी आप बोलोगे जी हाँ सर फिर मैंने दूसरी गोली चलाई उसके 6 मिनट बाद मैंने दूसरी गोली चलाई तो 6 मिनट का gap भोएगा आप बोलोगे । आंजी सर तो मालो यहाँ पर एक मैन खड़ा है यहाँ पर एक मैन खड़ा है उसको पहली गोली के यवाद सुनाई दी sound one फिर उसको दूसरी आवाज सुनाई दी sound two sorry फिर से सुनो मालो यहाँ पर एक बंदा खड़ा है उसको पहली गोली की आवाज सुनाई दी sound one मैंने गोली चलाई आप एक किलोमेटर दूर खड़े हो यार कहीं गोली चली है आप वहीं पर बैठे रहे काम करते रहे तहीं यारी करते रहे अपना लेक्षर देखते रहे फिर दूसरी गोली के आवाज आई पर गोली चली है च्ए मिनट पहले एक गोली चली थी दोनों आवाजें जब आप तक पहुंची तो उनके बीचे में 6 मिनट का गया पोईगा क्योंकि आप वहीं पर खड़े हो एक आवाज चली उसके 6 मिनट बाद दूसरी आवाज चली तो यहीं पर दूसरी आवाज को आने में 6 मिनट का टाइम लगेगा लेकिन हुआ क्या यह बंदा बैठा थोड़ी है यह तो चल रहा है यह तो चल रहा है इसको यहाँ पर पहली आवाज सुनाई दी ठीक है अगर यह यहीं पर खड़ा रहता तो इसको अगले आवाज 6 मिनट में सुनाई देती लेकिन अब की बार क्या हुआ यह भी चल रहा है यह भी चल रहा है तो अब देखो हुआ क्या जब इसको पहली आवाज सुनाई दी तो इसको सुनाई दी और 6 मिनट बाद exactly यह वाली आवाज इसको सुनाई देती यह यह यहाँ पर खड़ा नहीं रहा तो यह जो आवाज है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टंस 6 मिनट में कवर कर शकती है लेकिन आवाज और बंदा दोनों चले और दोनों कहीं न कहीं पर मिले यहाँ पर यह आवाज और यहाँ पर यह बंदा दोनों कहीं न कहीं पर मिले कितनी देर में मिले 5 मिनट 52 सेकंड में यह यहां पर थे, दोनों ने 5 मिनट 52 सेकंड तक दोनों से ले और यहां पर मिले, आवाज ने यहां से यहां तक की दूरी कितनी देर में कवर की, तर 5 मिनट 52 सेकंड है, ठीक है, बंदे ने यहां से यहां तक की दूरी कितनी देर में ट्रेवल की, तर 5 मिनट 52 सेकंड है, ठीक तो देख लो, same distance को travel करने में, एक तो sound है अपना, और एक बंदा है, इनको time कितना लग रहा है, time का ratio क्या है, sound को लग रहा है जी, 8 second, बंदे को कितना second लग रहा है, इसको मकनवट कर लो, seconds में, 352 second, तो speed का ratio क्या होएगा, speed का ratio उल्टा होएगा, एक बार इनका ratio देख लूँ, 8 है कम 8, 8 चुके 32, 8 चुके 32, इनकी speed का क्या ratio होएगा, 44 is to 1, अगर sound की speed 44 है, तो man की speed 1 है, sound की speed इननोंने बता दी है, 47 unit की ये value है, तो एक unit की value होएगी, 330, 8 में 44, meter per second में है, लेकिन इस बाई तो तसली है नहीं, km per hour में पूछ रहा है, तो 18, 5 करता है, इतने easily satisfy नहीं होता है, examiner ठीक है, 11, 33, 11, 5, 20 होता है, तो 10 दूनी 20, तो नहीं में 18, 19, 20 km per hour, ठीक, ठीक, पहली बार आपको equation समझने में time लगेगा, और वो लगना भी चाहिए, तो कि situation समझने में आपको time लग रहा है, एक बार यह करने के बाद आपको time लगे, तो यहाँ पर मैं ऐसे equation का देवर करवाना चाहूंगा, ताकि आपका confidence build up हो, तो मैं ऐसे कर लेता हूँ, कि भाई, बसीच जा रही है, 15-15 मिनट के interval पर, बसीच किसी bus stop से 15-15 मिनट के interval पर आ रही है, लेकिन एक बंदा जो है, जो बसीच की तरफ ही आ रहा है, उसको बसीच 12 मिनट में मिल रही है, ठीक है, तो बसीच की जो speed है, वो कितने percent ज्यादा है, बंदे की speed, कितने percent ज्यादा है, माल लो यह equation, तो देखो, आपको यह पता है, यहाँ पर यह, यहाँ पर यह यहाँ तक 15 मिनट में पहुँच जाएगी, लेकिन यह दोनों चलते रहे, यहाँ पर मिले, कितनी देर में मिले? 12 मिनट में मिले, तो बस ने यह distance 12 मिनट में travel किया, and बाकी के distance को बस, total 15 मिनट में बस यहाँ से यहाँ पहुंच जाती, 3 मिनट में करशकती थी, ठीक है, तो बंदे ने कितने गुना टाइम लिया सर चार गुना टाइम ले लिया तो बस की स्पीड चार गुना है यानि कि बस की स्पीड चार है तो मैंन की स्पीड एक है ठीक है तो कितनी ज्यादा है बस की स्पीड तीन ज्यादा है एक से तिन सो परसेंट ज्यादा है तो मैं कुछ भी निकल रही है 25-25 मिनट के इंटर्वल पर ठीक है एक बंदा ओपोजिट डियरेक्शन से आ रहा है बस टर्मिनल की तरफ तो उसको 20 मिल रही है 22 मिनट के इंटर्वल पर तो देखो यहां प्रबंदे को एक बस मिली है अगर यह यहीं पर खड़ा रहे तो दूसरी बस exactly 25 मिनट म तो यह दोनों कितनी देर में मिले 22 मिनट में बस 22 मिनट में यहां से यहां तक पहुची बंदा 22 मिनट में यहां से यहां तक पहुचा अब बोलोगे जी है वही बताना है बस की स्पीड कितने परसेंट जाता है तो बंदे ने यहां से यहां तक के डिस्टन्स को 22 मिनट में 19 ज्यादा है तीन से तो 19 कितने पर्षेंट है तीन का बता दे रहे तो कितनी देर लग रहे है इनको करने में अब इसी से अपग्रेड़िड सिच्वेशन एक दिखाऊं इससे थोड़ी सी डिफरेंट सिच्वेशन यह देखो कि यह देखो अब की बार मैंने किया क्या अब की बार मैंने बंदे को दूसरी डिरेक्शन में चलवा दिया देखो बस उसको बस जो हैं 10-10 मिनट में निकलती है बंदे को पहली बस यहां मिली है और दूसरी बस यहां है एक बस इसको अभी अभी यहां मिली है तो दूसरी बस इसको 10 मिनट में मिलेगी, अगर यह बसीस की तरफ चलेगा तो 10 मिनट से कम देर में इसको बसीस मिलेंगी, इस पर डिपेंड करता है कि दोनों की स्पीड कितनी है, ठीक है लेकिन अब की बार बंदा दूसरी डैरेक्शन में चल रहा है अगर यह यहीं पर खड़ा रहता तो इसको 10 मिनट में मिलती लेकिन यह दूसरी डारेक्षिन में चल पड़ा तो इसको 12 मिनट में मिल रही है बस इसने किया क्या यह दूसरी डारेक्षिन में चल पड़ा तो माल लो इसको बस यहां पर बस यहां से यहां तक का डिस्टन्स 10 मिनट में ट्रेवल करशकती है और यहां से यहां तक का 12 12 में से तसके 2 यहां से यहां तक का डिस्टन्स बस 2 मिनट में ट्रेवल करशकती है तो बस को कितना टाइम लगा 2 मिनट मैं को कितना टाइम लगा 12 मिनट टाइम लगा सेम डिस्ट फिर बताई होगी फिर बंदे की स्पीड है 10 km पर आर एक यूनिट की वैल्यू 10 है तो 6 यूनिट की वैल्यू 60 होएगी भाई 60 km पर आर की स्पीड से बस ही चल रही है क्लियर है समझ में आगई बाग था तो that's all इसके बाद अगला जो concept lecture है उसके अंदर हम बाकी बचे हुए miscellaneous questions करेंगे तो वो भी आप खुद करशकते हो लेकिन सिखने को तो definitely आपको मिलेगा क्योंकि मैं experience हूँ आप मेरे जितने experience तो नहीं है अगर मेरे जितने experience आप पढ़ने में तो बहुत गंदे तरीक के से पढ़ रहे हो इतने साल में selection नहीं हो तो और बहुत ज़्यादा जरूरत है guidance की तो जो अगले class है उसके अंदर फिर्षे मिलते है लो डियर आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर इसके अंदर हम time and distance के जो बचे खुचे मिसलेनिस questions है वो यहाँ पर कर लेंगे और concept लेक्सर बारा के बाद time and distance आपका खतम हो जाए उसके बाद सिरफ आपके quick revision points रहेंगे अगर आपने वो करने है तो फिला ठीक है वागे बढ़े यहाँ पर मेरे को कुछ अलग से आपको concept नहीं बताना है उन्हीं concept जो पहले हम कर कर चुके हैं उनके उपर best questions है तो मेरे बताने से पहले definitely आप कर शकते हैं और उसके बाद आपने मेरी explanation भी देखनी है ठीक है बताओ भाई करने इकोसिस करो मज़ेदार question है एक बार आप समझ जाओगे कि इसको करना कैसे है पूरी situation समझ जाओगे इस question को हम easily कर लेंगे जब तक अगर आप पहली बार इसको देख रहे हो या सही तरीके से नहीं कर रहे हो तो ऐसा question आपको ड़रा भी सकता है कि यह कैसे होगा ठीक है और relevant है बिल्कुल exam में पूछे गए है ऐसा question डिट वैसा question वो भी मैं आगे करवाँगा a train after traveling 50 kilometers meet with an accident and then proceeds at 3 4th of its former speed तो सबसे पहले हम इस question को जल्दी नहीं करेंगे मैं आपको अच्छे से समझाओंगा आकि आप जल्दी कर शको में आपको जल्दी करके नहीं दिखाओंगा पहले आपको जल्दी करना है आपसे जल्दी करवाना चाहरा हूं है तो बहले तसली से समझेंगे फिर फटा फट करेंगे ऐसे कई questions को देखो पहले situation समझते है कि मामला क्या है ताकि आगे से जब भी ऐसा question आए तो भड़ बड़ाव नहीं एक train आफ्टर ट्रेवलिंग 50 km एक train जो है वो उसने 50 km ट्रेवल कर लिया ठीक है जी meets with an accident फिर उसका accident हो गया engine में कोई खराबी हो गई and then proceeds at 3 4th of its former speed फिर उसके बाद यहां पर माल लो इसका accident हो गया तो इसके बाद यह 3 4th speed पर ही गई इसकी speed कम हो गई पहले जो speed थी उससे 3 4th speed पर गई तो क्या हुआ यह अपनी destination पर 35 मिनट लेट पहुँची क्योंकि कम speed पर गई ज्यादा time लग गया अब इस बात को देखो had the accident occurred 24 km फर्दर अगर जो accident है वो 24 km आगे होता अगर accident 24 km आगे होता तो क्या होता बताओ तो यह 24 km और 24 km यह अच्छी speed पर चल लेती अगर accident 24 km आगे होता तो यह 24 km तक अच्छी speed पर चल लेती पहले भी अच्छी speed पर चल लेती बड़िया speed पर उसके बाद speed कम हो गई तो इतनी लेट होगी लेकिन अगर यह 24 km और ज्यादा तक अच्छी speed तक चल पाती accident 24 km बाद होता तो यह सिरफ 20 मिनट लेट होती तो यह सिरफ 20 मिनट लेट होती है the speed of the train is तो बात समझ में आगी इन्होंने क्या बोला है यह 24 km अगर आगे accident होता तो एक बार हम situations को compare कर लेते हैं यहाँ पर दो situation है दो situation कौन सी है एक बार accident हुआ है यहाँ पर इनको नाम दे देते हैं एक बार लेकिन यह बोल रहे है अगर accident डीपर होता जो कि इससे 24 km बाद है जो कि इससे 24 km बाद है अगर यहाँ पर accident होता तो क्या होता यह सिरफ 25 मिनट लेट होती तो उपर वाली situation और नीचे वाली situation में कितनी देर का फरक है तर 10 मिनट का फरक है एक बार तो 35 मिनट लेट हो रही है एक बार 25 मिनट 10 मिनट का फरक उपर वाली situation में 10 मिनट ज्यादा लग रही है ट्रेन तो पहले situation समझ ले देखो उपर वाली situation में क्या है A से लेकर C तक बढ़िया speed पर चली है हाँ जी सर C के बाद accident हुआ तो यहाँ पर खराब speed पर चली यहाँ पर खराब speed पर चली चली है यह मैं नहीं बोल रहा है कि नहीं चली चली है वाट खराब speed पर चली है कम speed पर चली है नीचे वाली situation में अगर accident 24 क्लमेटर बाद होता तो यहाँ पर बढ़िया speed पर चली यहाँ पर बढ़िया स्पीड पर चली लेकिन यहाँ पर एक्सिडेंट हो गया यहाँ से 24 किलमेटर बाद यहाँ पर खराब स्पीड पर चली तो एक बार दोनों सिच्वेशन को कंपेर करो D से लेकर B तक दोनों सिच्वेशन में मामला सेम है ठीक है सर ए से लेकर C तक दोनों सिच्वेशन में सेम है अगर फरक कहीं पर है तो उपर वाली सिच्वेशन में C से लेकर D तक 24 किलमेटर खराब स्पीड पर चल रही है नीचे वाली सिच्वेशन में C से लेकर D तक बढ़िया स्पीड पर चल रही है तो यहाँ पर जो यह 10 मिनट का फरक आया है यह क्यों आया है क्योंकि एक बार यह 24 किलम्टर खराब स्पीड पर चली एक बार 24 किलम्टर ठीक स्पीड पर चली तो सर क्या हम यह डाग्राम बनाना पड़ेगा नहीं अब इस बात को नौर्मली समझाता हूं उसने क्या बताया है हम एक्चुल में कैसे इसक्रेशन को स्पीड करेंगे क्या डाग्राम बनाएंगे कि भाई मैं 50 किलम्टर चल पड़ा 50 किलम्टर चलने के बाद एक्सिडेंट हो गया ट्रेन अपनी 4 by 3 स्पीड पर गई अगर एक्सिडेंट 24 किलम्टर बाद होता 24 किलम्टर बाद होता तो ट्रेन 25 मिनट ही लेट होती कितना टाइम बचा लेती 10 मिनट बचा लेती अगर एक्सिडेंट 24 किलम्टर बाद होता तो ट्रेन अपनी 10 मिनट और बचा लेती तो यहाँ पर अब मेरी बात को ध्यान से जुनेगा, दो situation है, एक बार तो 24 km train ने ठीक ठाक speed से travel कर लिया, एक बार खराब speed से travel कर लिया, यही इसने बताया, अगर एक्सिडेंट 24 km बाद होता, तो 24 km वो ठीक speed से तय कर लेती, लेकिन अभी उसने 24 km खराब speed से तय किया है, तो के लिए है, कितने distance का comparison बताया है, मैंने आपको दो situation दिखाई थी, उपर वाली situation में बाकी दोनों situation सेम थी, यहाँ पर भी ठीक speed से, निचे भी ठीक speed से, यहाँ पर खराब से उपर वाली में, निचे भी खराब वाली में, दोनों situation में जो फरक था, वो क्या था, एक में 24 km खराब speed से, एक में 24 km ठीक speed से, क्योंकि यह बोल रहे हैं, accident अगर 24 km बाद होता, उसको 24 km और ठीक से चलने का मौका मिल चाता है, तो इस 24 km के अंदर, 24 km के अंदर उसको, एक बार वो ठीक speed से चली है, एक बार खराब speed से चली है, इस कारण वो 10 मिनट का gap आरा है, 24 km के अंद अगर वो ठीक speed से चले, या खराब speed से चले, इन दोनों situation में 10 मिनट का gap होता है, अगर accident इस से भी 24 km बाद होता, तो वो 10 मिनट और बचा लेती है, क्योंकि train अगर 24 km को ठीक speed से चले, या खराब speed से चले, इन दोनों situation में 10 मिनट का फरक आरा है, मैं detail से समझा रहा हूँ, च इसकी speed 3, 4th हो गई थी, यानि की 4 से 3 हो गई थी, अगर ठीक speed 4 है, तो खराब speed 3 है, speed का ratio है 4 is to 3, तो time का क्या ratio होएगा, same distance के लिए 3 is to 4, और यहाँ पर 24 km के अंदर, कितने का gap आ जा रहा है, time के अंदर, सर 10 मिनट का gap आ जा रहा है, ratio के अंदर कितने या gap है, एक का, तो क् 30 मिनट, 40 मिनट, आ गए न, 10 मिनट का gap, clear है, या फिर अलग से लिख देता हूँ, जैसे मैं हमेशा करता हूँ, यहाँ पर कितना हो गया, 30, यहाँ पर कितना हो गया, 40, यानि की, जब वो ठीक speed से चलती है, 24 km, तो 30 मिनट लगते है, खराब speed से चलती है, तो 40 मिनट लगते ह इसका तो हमें कोई लेना देना है, हमें तो इसका लेना देना है, उसने क्या भुचा है, speed कितनी है train की, यानि की normal speed कितनी है, खराब होने के बाद, normal speed कितनी है, तो normal speed पर जब वो चलती है, तो 30 मिनट के अंदर वो 24 km चल देती है, या 24 km चलने में 30 मिनट लगते है, तो 30 मिन के अंदर गर 24 km चल देती है तो एक गंटे गंदर 48 km चल देगी तो स्पीड कितने है 48 km पर आर तो यहां पर जो कंपेरिजन बताया है यह यह जो डिफरेंस आया है कि 35 मिनट की वजाए 25 मिनट ही लेट हुई यह क्यों क्योंकि 24 km और ज्यादा ठीक स्पीड से चलने का मौका मिल गया तो यहां पर यह जो डिफरेंस आया है यह आया है कि 24 km के डिस्टन्स के अंदर खराब की वजाए ठीक स्पीड से चल पाई ठीक है तो सिरफ यही आपने देखना है दूसरा इसके अंदर जो क् 편स बन सकता है बन सकता है कि भाईया डिस्टन्स कितना है यहां से लेकर यहां तक कर टोटल ल कितने क्लम़तों ट्रेंस डिस्टन्स क्या है तो बहुत ही सिम्पल है जी दो तरीक के बताऊँगा इसको करने के, कैसे, नमबर बन, देखो, क्रेन ने यहां से लेकर, यहां तक, खराब स्पीड से इस डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यहां पर उसका एक्सिडेंट हुआ था, यहां से लेकर, यहां तक, पहले 50 किलम्टर ठीक टाक से लिए, उसके यहां तक का डिस्टेंस तो पता है, 50 किलम्टर का है, मुझे यहां से यहां तक का डिस्टेंस निकालना है, अजी सर, तो देखो, अगर वो ठीक स्पीड से चले, और खराब स्पीड से चले, तो टाइम का रेशियो होता है, ठीक है, और यहां पर इसने क्या बताया है, यहा यहां पर accident हो गया था तब उसका यहां पर accident हो गया था तो वो 35 minute late पहुंची ठीक है याने की ठीक speed से और खराब speed से चलने वाले time के बीचे में 35 minute का gap होगा ताइम का ratio का है 3 is to 4 वो 35 minute late पहुंची याने की 35 minute का difference आना चाहिए अब की बार आप क्या करोगे इस gap को 35 बनाओगे एक की जगे 35 लिखोगे तो 35 थी 105 उसको 105 minute लगते हैं ठीक ठाक speed से चलने में अगर वो यहां से यहां तक जाना चाहिए अब की बार यह जो comparison है मैंने इस distance के लिए किया पहले में 24 minute किलोमेटर के लिए कर रहा था इसी situation को यूज कर लेंगे तो यहां से यहां तक जाने में 105 मिनट लग रहे हैं तो बताओ 105 मिनट में कितनी दूस लिजाए उसकी speed कितनी है speed तो है जी 48 किलोमेटर पर आर अभी निकाल लिए देख लो कितना टाइम लग जाएगा 48 इंटू 105 इसको मैं आर्ष में कनोट कर रहा हूं speed इंटू टाइम इस डिस्टन्स क्या हो गया भाई बारा चोके 48 बारा पंजे पांच से जाएगा जी है कितने पर 21 पर 284 किलोमेटर का डिस्टन्स है बहुती प्यार से समझा रहा हूं बहुती slow समझा रहा हूं तकि समझ म गया ये देखो वहां पर भी इसी चीज़ को यूज करूं गा बस डूसरे में भी इसी चीज़ को यूज करूंगा की ट्रोटल 10 मिनट का गया पा जाता है 10 मिनट का गयप का क्या मतलब है अगर खराब speed के comparison में वो ठीक speed से चले है 24 क्यूलो मेटर अगर वो खराब की बजाए ठीक स्पीट से चले तो 10 मिनिट जल्दी पहुंचती है या फिर इसे उल्टा बोलो अगर 24 क्यूलो मेटर के stretch में वो खराब स्पीड से चले ठीक की बजाए खराब से तो 10 मिनट लेट पहुंचेगी तो कुल मिला करें मैं ये कहना चाहरा हूँ फीक स्पीड और खराब स्पीड से अगर वो 24 किलोमेटर का stretch कवर कर रही है अगर 24 किलोमेटर का distance ते कर रही है तो 10 मिनट का gap आ जाता है तो 10 मिनट का gap 10 मिनट का gap पढ़ जाता है कितनी हैं distance पे 120 किलोमेटर पे लेकिन यहां से यहां तक कितने का gap पढ़ गया 35 मिनट का gap पढ़ गया बताओ 35 मिनट का gap पढ़ा है ठीक और कराब स्पीड से कितने किलोमेटर चलिए होगी अभी देख लेते हैं 10 मिनट का gap इतनी देर में एक मिनट का gap इतनी दूरी में और 35 मिनट का gap इतनी दूरी में पांस दूरी पांस सते दो बारा बारा सते चुराशी चुराशी कैसे भी कर लो clear और वैसे भी यह distance आप निकाल चुके हो यहां से यहां से यहां तक का निकाल सकते हो मैं तो यहां से यहां से यहां तक का निकालता हूं क्यों क्योंकि ताकि मुझे 2 E-value जोड़ने पड़े यहां से यहां तक का निकाल हूंगा तीन वेल्यू जोड़ने पड़ेंगी इस निकाल सकते हैं बेखो आपिशिदेंट में देखो यहां पर फ़ो करगों अलूघ कर के साथ लुटाइट वैगी एव पहने पांच पंजे दो बाराय बारा पंजे साथ यह डिस्टेन साथ का देखो तो question को कर कैसे भी सकते हो सारी situation आपके सामने मैंने प्रोस दी है अब आप क्या करोगे यहां पर दिमाग वगर आप लगा सकते हो तसल्ली से और ज्यादा अगर आपने दिमाग लगाना है बड़िया रहेगा आपके लिए तो ऐसा ही और question करूँ जी है लो एक क्योंते है लिए्वीव करूए अगा एटयु, कि अज ची हैँ करवे लोपेई कर प्छोगे वीडियो को पॉस्ट करके कर लो अगर टाइम सीए तो कि ट्रेन आफटर ट्रेवलिंग 150 किलोमेटर मीट्स विद एन एक्सिडेंट डेड़ सो किलोमेटर चलने के बाद ट्रेन एक्सिडेंट हो जाता है इसके कारण क्या होती है उसकी स्पीड 350 हो अगर एक्सिडेंट तिन सो साथ किलोमेटर आगे होता तो तो दो गंटे लेट होती है तो दो गंटे लेट होती है तो दो सिचवेशन है अगर एक्सिडेंट तिन सो साथ किलोमेटर आगे होता यानि कि इस तिन सो साथ किलोमेटर का कंपेरिशन है एक बार वो तिन सो साथ किलोमेटर चल रही है ठीक स्पीड से एक बार卡ब स्पीड यानि कि 360 किलमेटर बाद accident होता तो 360 किलमेटर ओर दूर तक उसको ठीक चलने का मौका मिल जाता कॉंपेरिशन क्या हो रहा है कि 360 किलमेटर या ठीक स्पीड से चले क्राब स्पीड से चले बाकी सारी situation तो same है speed का ratio 5 से 3 हो गई यह ठीक speed बोल रहा हूं यह गलत speed का ratio यह है time का ratio same distance के लिए 3 to 5 इन्होंने यह बताया है कि 360 km के distance में ठीक या खराब speed से चलने के कारण total 6 गंटे का gap आ रहा है यहाँ पर कितने का gap है यहाँ पर तो 2 का है तो 3 गुणा कर दूँ चीजों को 2 तीए 6 गैप को 6 बना दूँ तो 3 गुणा कर रहा हूं 3 तीए 9 गंटे लग रहे हैं यह वाला निकालने की जरूत नहीं है ही नहीं 3 पंजे 15 पंदरा कर शक्ते उपर निकालने की जरूत ही नहीं ठीक स्पिड हमेशा वह पूछता आपसे और आप बोले यह थीक ना पूछे तो कोई नी फिर ये वाला निकाल देना है देख देना या फिर speed को 3.5 कर देना ठीक ठीक speed निकाल के 3.5 कर देना ठीक है तो 9 गंटे लगते हैं ठीक speed पर 360 किलमेटर जाने में 360 पर टे 9, 40 किलमेटर पर आ रहे हैं लेकिन यहापर उसने speed नहीं पूची उसने पूचिए what is the difference between the numerical values of the total distance traveled and the normal speed तो normal speed अपने पास आ चुकी है 40 अब हमें बताना है distance traveled तो speed कितनी आ गई है जी 40 आ गई है अब मैं सिरफ यह देखना चाहूंगा उसने क्या बताया है accident actual में यहाँ पर हुआ था यहाँ पर तो जब यहाँ पर accident हुआ accident हुआ है न हाँ तो overall वो कितनी लेट हो गई थी वो overall लेट हो गई थी sir 8 गंटे 8 गंटे का gap आ गया था उस accident के काणव आट गंटे लेट हो गई नॉर्मल स्पीड से और खराब स्पीड से चलने में 8 गंटे का gap आ गया था तो क्योंना मैं यहाँ पर gap को 8 गंटे का कर लूँ यह best यह easy रहता है सबसे gap यहाँ पर दो का है तो मैं 4 गुना कर रहा हूं च्यार दुनी आठ तो च्यारती है बारा यानि की 12 गंटे लगते हैं उसको यहां से यहां जाने में अब की बार जो मैं compare कर रहा था gap उम मैं इस distance के लिए कर रहा था इसे पिछली बार जो मैं compare कर रहा था हूं मैं 360 क्लम्टर के लिए करके आपको speed मिल जाएगी उसके बाद करके आपको distance 12 गंटे time लगता है उसको normally ठीक है यहां से यहां जाने में normally gap मैं 8 गंटे कर दिया इस distance का तो normally उसको अगर 12 गंटे लगता है तो speed तो अपनी काल के बैटे हो ना जी हां जी तो बारा चुक्यर्ट तालीश चैर्श वससी क्लम उठाएगी यहां से यहां तक चैर्श वससी पूरा कितना है चैर्श वससी प्लस ट्रेट सो टो टोटल कितना हो जाएगा 330 उसने इसका और इसका डिफ्रेंस पूछा है यानि कि पंसवन अप्र है अब समझ में आ रहा है अब मैंने कुछ ज्यादा लिखा है इस question में देखो एक बार ज़रा ध्यान से और इस equation को दो बार और करो तुरंट अभी के अभी अभी के अभी दो बार करो रगल एक्वेस्टन को करो बताओ आप मोटर साइकलिस्ट हैस तू कवर डिस्टनस अफ दौसो किलमेटर का डिस्टनस कवर करना है तो रिच सी टी बी फ्रों सी टी ए सी टी ए सी टी बी पर जाना है भाई साब को अभी यह क्या बोल रहे है अगर यह प्रोबलम तीस किलमेटर पहले हो जाती अच्छा जी तो वो थोड़ा सा और ज्यादा लेट हो जाता है क्योंकि तीस किलमेटर स्कॉर कर आप स्पीड से सलना पड़ता है लेकिन आपको अपने दिमाग के उपर यह टेंशन नहीं दे नहीं कि प्रोबलम बाद में हुई है पहले हुई है नहीं आपको शिरफ यह देखना है कि अगर यहां पर प्रोबलम हो रही है एक गंटे लेट हुआ, problem कुछ दिर बाद हो, कुछ दिर बाद होगी तो क्या होएगा, थोड़ा सा time बच जाएगा, कुछ दिर पहले होगी तो थोड़ा सा time extra लग जाएगा, उसकी tension लेगा, यहाँ पर problem वी तो एक गंटा लेट हुआ, इस कनोटर पहले हुई, तो he would have reached 12 minutes later, यहाँ पर he would have reached 12 minutes later, तो अब आप बोलोगे सर यहाँ पर तो एक गंटे लेट हो रहा है, यहाँ पर 12 minutes late हो रहा है, 12 minutes late नहीं, बोला later, later का क्या मतलब है, पहले जीतनी देर में पहुंचा था उससे 12 minutes late, earlier बोलता तो, यह नहीं बोला कि 12 minutes late हुआ, अगर 30 km पहले होती तो 12 minutes late हो जाता तो उसने difference बताया है, कि 30 km पहले हो जाती तो 12 minutes or late हो जाता, उसी तरीके से करेंगे, यहाँ पर यह जो दोनो situation उसने बताई है, यह 30 km की बताई है, तो ठीक स्पीड से चले और खराब स्पीड से चले, तो स्पीड का रेशियो क्या है जी, स्पीड हुई थी 3-4 यानि कि ठीक स्पीड चार है तो क्राब स्पीड 3 है, तो सेम distance के लिए time का रेशियो क्या हो जाएगा, 3-4, तो 30 km के अंदर ठीक या क्राब स्पीड से जब वो चला, तो time का रेशियो 3-4 है, और यहाँ पर ह एक पहले खराब होती ही, यहाँ पर खराब होने में तो एक गंटा लेट हो रहा है, अगर पहले खराब होती ही तो और ज्यादा लेट होना था न, पहले तो एक गंटा लेट हो रहा है, शिर्फ 12 मिनट लेट के, यहाँ पर एक वर्ड लिखा है, लेटर, लेटर यानि कि प तो हिंदी में इसकी actual statement क्या होगी यदि समस्या 30 किलनौटर पहले हो जाती तो ऐसी वह 12 मिनट बाद भी पर पहले से 12 मिनट भाद भी पर पहले से 12 मिनट हिंदी में ऐसी होती है करते हैं कर दो हिंदी में आपको प्टा जीए तो एक की बजाए 12 आना चाहिए 12 तीश यानि कि यहां पर क्या है 36 मिनट ठीक ठाक स्पीड से उसको 36 मिनट लगते हैं 30 किलिम्टर जाने में तो स्पीड क्या है ah distance दायव है ताइम ऐसी अन स्पीड कि था होड़े ह। हिंदी स्पीड कितिनी है 50 क्लम्ड पार हिंट था कस्पीड पार्ट ऑफ तर नहीं अच्छा इनिसियल इस्टेशंस बताओ इस वक्त उसकी स्पीड क्या थी यानिकी नॉर्मल स्पीड बहुँच रहे हैं पहले डिश्टेशंस लिखा होगा बाद में स्पीड तो आप देखो कौन से option में बाद की तरफ 50 है इसी में है पकी तो होई नहीं सुक्ता है हमारी speed तो 50 है यहाँ पर आपको distance निकालने की ज़रूरती नहीं है लेकिन अभी एक्जाम नहीं है मैं आपको शिखाना चाहता हूँ सारी चीज़े तो अब हम निकालेंगे तो अब देखो यहाँ पर उसका accident हुआ था actual में यहाँ से यहाँ तक खराब speed के कान गया तो overall कितने का gap आ गया था जी कितना लेट हो गया था एक गंटा लेट ठीक इसको मैं घंटो में ही माल लेता हूँ तो यहाँ पर कितने गंटे का फरक है रेश्यो में एक का है एक गंटे का है यहाँ से यहाँ से यहाँ जाने में कि इस पीड कितनी है 50 पचास ती यह दिस्टेंस से यहाँ का बताना था उसने टोटल डिस्टेंस बता रहे आपको 200 डिस्टेंस उसने 200 किलमटर कवर करना है 200 में यह से देड़ जो गए 50 किलमटर यह दिस्टेंस 50 किलमटर है यही उसने पूचा तो 50 और 50 option D कि इस्टेंस पूचा और स्पीड पूचिए 50 और 50 अब मेरे को देहन आए यह equation आए नहीं है आपके एक्जाम के अंदर अब तक अपने SSC CDS railway में आए नहीं है मैंने थुड़ी दिर पर यह बोल देता ना कि आए है यह नहीं आए है तो दूसरे वह shifting वाले मेरे दिमाग में रहे थे तो इसलिए करवाए ए रिलेवंट नहीं बोल सकते है आने चाहिए कि train travels at a uniform speed after traveling for an hour एक train uniform speed पर travel कर रही है एक घंटे तक चलती रही उसके बाद क्या हुआ प्रोब्लम आ गई उसी तरह का question है due to mechanical fault it traveled at three-fifth of the original speed तो ठीक speed खराब speed, speed के बीच में ratio 5 is to 3 उसी distance को cover करने के लिए जो time के बीच में ratio 3 is to 5 अब यह क्या बोल रहा है वैसा equation है जैसे पहले कर रहा है कुछ खराबी आई तो इसके काने क्या हुई यह दो घंटे लेट हुई if the fault had occurred after traveling another 50 miles अगर खराबी पचास माईल और चलने के बाद होती तो वो 40 मिनट earlier पहुँँचाती ठीक है यहनिकि पहले जितनी भी वो चली है उससे 40 मिनट पहले पहले पहुँचाती तो ट्रेन पहले से 40 मिनट पहले पहले पहुँचाती ऐसे होता है पहले इसमें जितने में पहुँची थी उससे 40 मिनट पहले तो 40 मिनट का गय पा रहा है अगर problem 50 माइल बाद होती तो ये 40 मिनट पहले पहुच चालिस मिनट का गय पा रहा है उपर वाली और निचे वाली situation में हमारे यहां तो 2 का आ रहा है 40 में बीज गुना तो 20 तो 60 जाने की एक्च्वल में 60 मिनट लग रही है उसको ठीक स्पीड जे कितना दूर जाने में 50 माइल जाने में यानि कि 60 मिनट में 50 माइल जा रहा है तो स्पीड कितनी हैं 50 माइल पर आर इसकी नॉर्मल स्पीड है 50 माइल परार एक गंटे में 50 माइल गई होगी 50 ml नहीं 50 माइल तो अब मुझे देखना पड़ेगा एक्चोल में यहां पर खराबी हुई थी हाँ जी सर तो देखते हैं वही यहां से यहां तक खराबी होने के कारण कितने का घेप आयता सर घेप डफा गया था दो गंटे का तो दो गंट आ गया बनाता हूं रेशियो में भी दो यूनिट का गयाप है एक्चोल में दो गंटे का तो यानि की normal ॥ीड पर उसको तीन गंटे लगते हैं यहां से यहां तक जाने में इंडिया में माइल में कोई distance तक का question वाएगा फिर माइल में दे रखता जो यहां से यहां तक का distance 200 माइल यहां से यहां तक का 50 माइल, what is the distance between two stations 200 माइल option D clear हैJ आगे बढ़ें यह बताओ A bus meets with an auto at 10 am while going the same way in the same direction towards रिदवार यह है जी हरिद्वार रस्ते में एक बस जो है एक ओटो को मिली ठीक है बस जो है वो जा रही है और ओटो जो है वो भी जा रहा है दोनों जा रहे बस meets with an auto at 10 a.m. while going the same way in the same direction towards हरिद्वार the bus reaches हरिद्वार at 12.30 p.m. बस जो है 10 बजे मिले बस साड़े बारा बजे यहां पर पहुंच है पहले situation समझ रहे है and takes one hour rest there और वहां पर एक गंटे का rest while returning फिर बस वापिस आई the bus meets with the same auto half an hour later तो बस वाँ पर साड़े बारा बजे पहुंची एक गंटे driver आराम से सोया फिर driver वापिस ला तो जब driver को चलते हुए आद 10 गंटा हो गया था तो बस फिर यहां पर auto का मिली अलब auto यहां पर पहुंच गया था बस वापिस आ रही है auto भी यहीं पर पहुंच जा है वे चारा बस वापिस भी आ ली तो मुझे एक बात बताओ bus ने कितना distance travel किया है बताओ जल्दीस यहां से वहां तक गई बीच में rest लिया है रेस्ट को एक बार भूल जाओ बस यहां से यहां तक गई और फिर वापिस आई यह distance auto ने कितना travel किया है यहां से लेकर यहां तक ऐसा कौन सा distance है जो bus ने भी travel किया हो रोटो ने भी यहां से लेकर यहां तक का अंजी यहां से लेकर यहां तक का जो distance दोनों ने travel किया है वहीं पर तो speed और time को compare कर पाएंगे ना इस distance का मामला निकालते है अब मेरी बात को ध्यान से समझ लीजिए यह है x इस जगया का नाम है y इस जगया का नाम है z तकी मैं यहां पर आपको बता पहूं तो देखो बस यहां x से z पर गई और फिर एक गंटा वेट करके y पर आई टोटल तो बस x से लेकर z तक कितनी देर में पहुंच गी थी बस बस 10 बजे से साड़े बारा बज़े पहुंच गी थी बस को यहां से यहां जाने में 1.5 गंटे लगे थे 1.5 बज़े पहुंच गी थे आप बोलोगे जी यहां से तो बस ने कितना टाइम लिया 2.5 आर्श उसके बाद बस ने 1 गंटा rest किया झाल दस बजे कितने मतलं मैं पूचना चार रहुए कितने मुले टोटल टाइम कितना हो गया। यहां दस बज्य थे 11.12 बजे पहुंची एक गंटा रेस्ट किया आद्य गंटे यहां तक पहुंचने में लगा। तो टोटल टाइम हो गया, च्यार गंटे, तो बस को च्यार गंटे हो गया, अब मैं बस का देखना चाहरा हूँ, बस इस डिस्टन्स को ट्रेवल करने में कितना टाइम लेती है, देखो, बस इस पूरे डिस्टन्स को ट्रेवल करने में कितना टाइम लेती है, यहां से यहां आप बलोगे sir डाही गंटे और बस ने यहाँ z से लेकर y तक इस distance को कितनी देर में travel किया sir 0.5 hours यहाँ से यहाँ तक आद्य गंटे में आगी थी इसने rest लिया जो भी किया वो इसकी मर्ची ठीक है 0.5 hours यहाँ से यहाँ तक का distance 2 hours में travel कर सकती है यह अजी sir तो बस इस distance को 2 गंटे में travel कर सकती है और auto इस distance को 4 गंटे में travel कर सकता है same distance को auto travel करने में double time ले रहा है यानि कि उसकी speed अद्धी है ठीक और अब यह पूछ रहे कि auto कितने बज़े पहुंचे घारी द्वार तो भाई अजी मुझे एक बाद बताओ यहां से यहां तक बस ने कितना time लिया है दाही गंटे तो बार आया दिला रहा हूं अजी गंटे दस बज़े से साधे बार बज़े पहुंचेगी auto double time ले रहा है बस ने अगर डाही गंटे लिये तो auto कितना time ले ले लेगा रिलेट हो जाओ ठीक है तो मुझ मैं आगी बात अब यह करो तर क्या equation आ सकते हैं अगर आएंगे तो यह आपके exam का मलब most difficult question होएगा आपके set का तो आपने डरना नहीं है इन पर दिमाग लगाओ brainstorming के लिए हैं यह और relevant है आ सकते हैं इनको को irrelevant नहीं भूलेगा आए तो दिमाग लगाओ first time कर first time जब आप देख रहे होगे तो आपसे question ना हो तो कोई दिल चोटा करने वाली बात नहीं है 90% plus candidates से नहीं होएगा first time बड़ी आत्रिक के से नहीं होएगा soul तो हो जाएगा time लेकर हो जाएगा ठीक है तो normal सी बात है दिल चोटा नहीं कर दो father picks his child at 3.30 p.m. from school एक father है अपने बच्चे को school से pick करता है ठीक है मालो यह school है one day the child left the school at 2.30 p.m. father जो है 3.30 p.m. पर pick करता है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि यहाँ पर father 3.30 पर पहुंच जाता है child को pick करता है और वापीस हो लेता है यह मामला है एक दिन डाही बज़े school off हो गया और बच्चा यहाँ से चलना start कर दिया and started walking toward home at the speed of 6 km per hour he meets his father on the way and they reached home 24 minutes early than the usual time and the speed of the father father की speed बता है तो क्या हुआ बच्चा दो तीस पर यहाँ से चलना start हुआ फादर को पता निता है लेकिन फादर तो नॉर्मली उसी धुन में आया यहाँ पर मैं से तीन वज़े पहुँचूँगा यहाँ पर एक और statement डालनी चाहिए थे मेरी गलती होगी कि one day the child left the school at 2.30 pm and started walking towards home at the speed of 6 km per hour father unaware of this situation father unaware of this situation started moving from his home at the usual time लब इस टाइप से डालना थे कि father को पता निता है तो समझगे father normal time से ही आया है यहाँ पर आपकी brainstorming हो रही है basically ठीक तो यह इनका home मान लिया ओके सर तो अब देखते हैं तो देखो father यहाँ से चलता है home से पहले situation को सारी को समझ लेते हैं father home से चलता है 3.30 पर यहाँ पर पापाजी पहुँचते हैं बच्चे को उठाते हैं और वापिस घर पर आ जाते हैं लेकिन आज क्या हुआ आज कुछ ऐसा हुआ बच्चा यहाँ से डाही बज़े ही चल पड़ा जो बच्चा है जो children है नीचे children लिखतेता हूँ यह डाही बज़े यहाँ से चल पड़ा ऐसे हैं तो यह रस्ते में कहीं पर मिल गया जो father है वो तो उसी time के यहाँ से चला हुआ कि मुझे साड़े तीन अब यहाँ पहुँचना है उसको बच्चा रस्ते में मिल गया है तो रस्ते से उल्टा हो लिया बच्चा पिक किया और उल्टा हो लिया अब यह थोड़ी है वो स्कूल जाएगा और वापिस आएगा कि नहीं rule is rule ऐसे रोज वहाँ जाना है ऐसे लोगों को question में नहीं लेते हैं तो यह रस्ते से उल्टा हो लिया तो इसके कारण क्या हुआ है इसके कारण उसके 24 मिनट बच गए इसको एक समान लो एक से लेकर इस तक था इसी में उसके 24 मिनट लगते थे वो आज बच गए याने की father को यहां से यहां जाने में और आने में 24 मिनट लगते हैं तो सिरफ एक तरफ जाने में sir सिरफ एक तरफ जाने में तो father को 12 मिनट लगते है फादर को यहाँ से यहाँ तक जाने में फादर को बारा मिनट लगते हैं अब मैं देखना चाह did aware कि इसी distance को बच्चे ने भी इसी distance को ट्रेवल किया है तो बच्चा इस distance को क्या हो गया है 25 distance को कितनी देर में travel करता है अब अन्दाजा लगाओ सोचो जरह इसके बाद भी अगर आप सोचोगे तो मज़ा आएगा क्योंकि मैंने इस सवाल का करक्स आपको बता दिया है किब हमने करना क연 इस डिसेंस को फादर बारा मिनट में ट्रेवल कर रहा है बच्चा इस डिसेंस को कितनी देर में ट्रेवल करेगा तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा बच्चा चला कितने बजे और बच्चा यहां पर पहुंचा कितने बजे यहां पर बच्चा कितने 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 बच तीन बज़ के अठारा मिनट पर जब फादर यहां बच्चे से मिला तो तीन बज़ के अठारा मिनट वक्त था तो बच्चा दो तीस पर चला और तीन अठारा पर यहां तक पहुंचा था तो दो तीस से तीन अठारा तो दो तीस से तीन बज़े तक तो तीस मिनट होगी और उसके बाद 18 मिनट, 48 मिनट लग गए बच्चे को, यहां तक पहुंच लिए, ठीक, सेम डिस्टन्स फादर ने 12 मिनट में कवर कर लिया, बच्चे ने 48 मिनट में कवर कर लिया, बच्चे ने 4 गुना टाइम लिया है, इसका मतलब फादर की स्पीड 4 गुना है, बच्चे की स् स्पीड 6 के 24, 24 किलामटर पर आ रहे, यह हमेशा ऐसे नहीं होएगा, 4 गुना, 2 गुना, 3 गुना, तो उस वक्त हम क्या कर लेंगे, कि स्पीड गिवन होगी, दोनों की स्पीड का डिफरेंस गिवन होगा, जो भी गिवन हो, उसके खोडिंग कर लिया, यह बताओ, एक हर स्पीड इनिशल स्पीड और 40 किलामटर पर आर, विदिट स्पीड इंक्रीजिंग एवरी आर बाई 5 किलामटर इसकी स्पीड हर गंटे 5 किलामटर बढ़ रही है, तालिस किलामटर के हिसाब से चलना स्टार्ट किया, अगले गंटे में कितना इसकी स्पीड बढ़ रही है, आप बोलोगे जी हाँ सर, तो हमने टोटल कितना इसकी स्पीड बढ़ रही है, तो लगबग कितने गंटे लग जाएंगे, तो options देख लो एक पर, आठ नो, आठ साथ, अगर आपको इतनी ट्रम लिखनी पड़े ना, आठ नो, एनफ है, लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, हिटन ट्रेल से बैट रहोगा, अगर सर, ऐसा हो 20 गटे में, तो मैं 20 ट्रम्स तोड़ी ल इसके अंदर भी मैं AP का यूज करूँ है, कैसे, कि इन तीनों का सम कितना हुआ है, 45 या 135, या 135, या 135, तो 5 या 7 ट्रम्स लिख लूँ, कि 55, 65 और कितना हो गया, 70, 7 ट्रम्स ट्रम्स तोटल होगी, यहां तक का सम लिख सकता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 ट्रम्स होगी, इनक कैसे करोगे, तो सम करोगे, 7 इन टू, 55, ठीक है, 7, 35, 7, 35, 35, 38, 35, 85, 85, यहां तक का सम, मुझे 406 तक जाना है, ठीक है, इसके बाद 75 हो गया, ठीक है, इसके बाद 80 हो गया, तो यह कितना हो गया, 75 में से अगर मैं 15 इसको दे दूँ, तो 40, 406, अचा यहीं पर हो गया था, 40 406, अचा यहीं पर, तो 7 और 8, 8 गंटे लग रहे हैं, तो इसको हिटें ट्रायल से करने का तरिक का ही बढ़िया रहेगा, अगर वैल्यूज आठ गंटे तक तो आप लिख सकते हो, इसली कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अधर वाइज, सर्फिर दूसरे तरिक कैसे कैसे करे हैंगे, हो सकता है, 8.5 आर्श आजाए, तो मज़े यह देखना है कि कितनी ट्रम्स हो, ज़रूरी नहीं है कि यह 8 ट्रम्स ऐसे दिखेंगी, हो सकता है यह ऐसे बता दे, साड़े 8 ट्रम्स, हम एक अंदाजा मिल जाएगा, मैं क्या बोल रहा हूं, देखो, एपी की एन ट्रम्स का सम क्या होता है, वो होता है, एन बाई टू, है, यह मैं आपको बता चुका हूं, एलजेबरा के चैप्टर के अंदर, एपी के बारे में, न, तो सम उफ एन ट्रम्स, एन बाई टू, इंटू 2A A जो होता है, फस्टरम होता है प्लस N-1 इंटू D AP को मैं अलग से chapter के रूप में ही पढ़ा सकता हूँ ये फिर मैंने AP और GP आपको algebra में करा दिये, जहाँ पर जरूर थी मैंने वहाँ पर करा दिये, मैं एक सका करवा चुका हूँ ये ठीक है, तो एकी बात है clear है, तो ये देखो मुझे ये देखना है कि कितने trams का sum 460 हाएगा, तो यहाँ पर मैंने लिखा 460, ब्राबर है N की value मैंने निकालनी है N by 2, तो first trams क्या है इस AP का, सर 40 है 40 दुनिया सी, अगर मालो यहाँ पर तर ऐसा हो 20 गंटे 23 गंटे ही 10 ट्राइल से करना पड़िया नहीं रहेगा, तो हम ऐसे जाएंगे, plus N minus 1 into D, D होता है common difference, AP के हर एक दो टरम के बीच में कितने का फरक है 5 का फरक है यहाँ पर, into 5 अब इसको solve करते हैं, अगर कुछ कट रहा हो तो काट लें, ठीक है 5 कट रहा है हर एक से, ना 5 काट लेता हूँ, देखो 5 यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है तो बिना वज़ाई calculation क्यों बढ़ाई यह एक ट्रम है, यह एक ट्रम है, यह तो गुणा में यह और यहाँ पर बान में हो जाएगा 5 से काट लेता हूँ, ओके जी, इस दो को भी मैं इधर लेकर आ रहा हूँ, तो 180 और 4 184, 184 इस इकोल टू इस एन को मंदर मिल्टिप्लाई करूँगा इस इकोल टू 16 अगर उस एन कोई मंदर मिल्टिप्लाई करूँगा यहां से 5 तो जा चुका है तो यह हो जाएगा, प्लस एन स्क्वेर माइनस एन है ना अन जी अब इसको सॉल करते हैं रहे जगाए न यहांने कि क्वाड्रेटिक बनेगी तो समय कर लेते हैं से और तो क्या ही है, हीटेंट राइल से हम कर सकते थे वैसे इस क्वेशन को यह तरिक का समझा सकता हूँ, फिर इसमें तो क्वाड्रेटिक बनेगी तो एन स्क्वेर प्लस 15 एन माइनस 184 इस इकोल टू जीरो, यहां पर हमें एन की वेल्यू देखनी पड़ेगी बनेगी क्या क्वाड्रेटिक बनेगी आपर एन स्क्वेर होएगा, वाडरेटिक बना काम ने जाएगा, अंदरा प्लस एन अंदर होएगा, तो चलो भी, ऐसे दो नमबर देखने हैं, जिनका प्रोड्रेक्ट 184 हो और उनका सम माइनस 15 हो, एक सो चुरासी को ऐसे तोड़ना है, ऐसा कोई नमबर है, यहां से मैं दो बार चीन पाऊं, यहां से एक बार चीन पाऊं, यहां से एक बार चीन पाऊं, ऐसा कोई नमबर नहीं है, ऐसे तोड़ना ही पड़ेगा, इसको तो हिटन ट्रायल से, ठीक है, प्रोड़क्ट नेगटिव है, यानि कि एक ट्रम नेगटिव है, सम नेगटिव है, यानि क एपी के आठ ट्रम्स लगेंगे 460 सम बनाने में यानिकी आठ अंसरी इस ओप्षिन से चर्टो क्या वो ऐसे क्वेशन देता है कि एपी के ट्रम्स ऐसे क्वेशन आज तक आये नहीं है आग गयाने के चांसी इस भी निया तो बिनावज़े डर ना नहीं है इंची जोसे ठीक है मैं आपको हरे एक सिच्वेशन का इलाज बता देता हूं अभी भी ऐसी सिच्वेशन नहीं आएगे एक्जाम है कि आपके हाथ से बाहर हो आपने देखी ना हो अगर आप सारे कोश कोचे से कर रहे हैं यह नहीं है कि आप फिर बिनावज़े डरते रहोगे मिसलेनिस से बारवे गंटे में किलाउंटरपर रहर फूर र स्जाट र वीडेट भायछन के रहोगे मिसलें अईब यह कूदा हून आप पटास से चलनाalley सर 50 किलमेटर पर आड़ दूसरे घंटे में 55 तीसरे घंटे में 60 ऐसे ही वो 12 घंटे में पहुंचा हाँ जी सर तो 12 घंटे में कितना चला होगा तो देखो यह AP का 1st ट्रम है जब AP के 2nd ट्रम पर आप आए तो 5 कितनी बार जोड़ना पड़ा एक बार 1st ट्रम में 1 बार 5 जोड जोड़ना पड़ेगा मैं कहना क्या चाहरा हूँ जितने भी पोजिशन वाले ट्रम पर जाना है पांच में पोजिशन पर जाने के लिए 4 बार common difference जोड़ना पड़ेगा 1st ट्रम में यही तो formula है AP का AP का Nth ट्रम, Nth ट्रम क्या होता है? A plus N minus 1D इसको practically समझो A होता है first ट्रम ठीक है यह TN होता है Nth ट्रम ठीक है कि अगर आप N वा ट्रम निकाल रहे हो तो N minus 1 बार D जोड़ तो इसके अंदर, D क्या है D common difference 5 है मुझे कौन सा ट्रम निकाल ला है मुझे सर ट्रम निकाल ला है 12 बार वार ठीक है 12 गंटे में कितनी दूर गया होगा तो 12 बार वार निकालना है तो आप 50 जोड़ो common difference 5 जोड़ोगे इसके अंदर 5 common difference है 11 बार यानिकी 11 पांच है 15 पर श्टरम के अंदर 15 जोड़ोगे बार वार है अब मैंने आपको एक और बात बताई थी क्या बात बताई थी एक गंटे के लिए उसकी स्पीड थी 50 km पर आर अगले एक गंटे के लिए उसकी स्पीड थी 55 km पर आर अगले एक गंटे के लिए उसकी स्पीड थी 60 km पर आर अगले एक गंटे के लिए इतनी आखरी के एक गंटे के लिए इतनी जब time ऐसे बता रखाऊ कि 1 गंटे के लिए इतनी speed से चला, 2 गंटे के लिए इतनी speed से चला, 3 गंटे के लिए इतनी speed से चला गंटों में ऐसे बता रखाऊ, distance ना बता रखाऊ, तो आप normal average भी निकाल सकते हो speed की, कोई दिक्टत नहीं say this normal average निकालो उसके average speed पुछी है, तो कोई भी चीज जब AP में हो तो average होती है, first plus last by two, यह इसलिए मैंने 50 plus 15 लिखा है, तो इन दोनों के average बताओ, तो 50 तो दोनों में है ही है, हम जी सर, बस इस 55 को बाट दो, यानि कि 25 बटे दो, यानि कि 27.5, यानि कि 17.5, यानि कि 17.5, इस दा average speed, options से, clear, जो भी मैंने आपको बाते बताई है, समझ में आनी चाहिए, इस तरीके से बता रहा हूँ, कि आपको समझ में आने चाहिए, अगर पुराना देखा है, अगर नहीं आ रही तो यहां पर दिमाग लगाने की जुरूत है, आपका दिमाग एक level पर मुझे पहुचाना ही पड आपका दिमाग की प्रेक्टिस नहीं होएगा, ऐसे सोचने की, नेवदा हूँ, अन एक्सप्रेस ट्रेन ट्रेन ट्रेवल एट अन आवरेश स्पीड ऑफ 100 क्लम्टर पर हार, स्टॉपिंग फॉर 3 मिनिट्स आवरी, आफ्टर आवरी 75 क्लम्टर, पिचातर क्लम्टर ट्रेवल करती है और 3 मिन ट्रुक ट्रेवल करती है तो लोकल ट्रेन है, वो 25 क्लम्टर ट्रेवल करती है और एक मिन ट्रुक ट्रुक ट्रेवल कर लेगी, तो लोकल ट्रेन ने कितना ट्रेवल कर लिआ होएगा, एक्सप्रेस ट्रेवल कर लिया होएगा, एक्सप्रेस ट्रेन रुकने का टाइम बाद में निकाल लेंगे, पहले देखते हैं, सिद्धा सिद्धा बिना रुके कितना टाइम लग रहा है, तो 600 km, ये देख लेंगे बाद में कितनी देर रुकी, उसको जोड देंगे, 600 km, 100 की स्पीड से, सिद्धे सिद्धे 6 गंटे लगेंगे, ठीक है, प अब मेरी बात ध्यान से सुनो, आठ बार आता है, पहली बार 75 km करके रुक गई होगी, जी हाँ, अगली बार 75 km करके रुक गई होगी, जी हाँ, जब 8 वी बार उसने 75 कवर किया, यहाँ पर रुक गई होगी, लेकिन इस टाइम को हम कंसिद्धर नहीं करेंगे, क्योंकि यह यहाँ पर distance cover हो चुका है last time वाला रुकने का time consider नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर distance cover हो चुका है अब वो रुके लोटे भागे हमें क्या 600 km कवर हो गया तो अगर 8 बार आ रहा है पीचेतरी सके अंदर तो 7 बार रुकने का time consider होगा last वाला नहीं होगा क्योंकि तब distance cover हो गया अभी चाहिए वो पूरी जिंदगी रुकी रहे तो cover हो गया हमारे लिए तो 7 बार रुकने का time consider होगा हर एक बार वो तीन मिनट रुकती थी तो 7 ती 21 मिनट वो फिर रुकेगी तो 6 गंटे 21 मिनट में वो cover करती express train इसको 6 गंटे 21 मिनट लगे अब इतनी देर में local train क्या करे लेगी यह देखना है ना देख लेते हैं इतनी देर में वो इतनी दूर जा सकती है यह करती क्या है यह 25 किलोमेटर के बाद एक मिनट रुकती है तो 25 किलोमेटर जाने में इसको कितना time लगता है तो distance upon speed, speed है 50 तो 25 किलोमेटर जाने में इसको लगता है आद्धा गंटा यान मिनट यह रुकती है यानि कि कुल मिलाकर 31 मिनट के अंदर हर 31 मिनट के अंदर यह 25 किलमेटर का distance travel कर देती है जिसमें से पहले की 30 मिनट यह चलती रहती है एक मिनट यह रुकती है लेकिन जब लास्ट की 30 मिनट होएंगी लास्ट की जो आखरी वाली 31 मिनट आप माल लो उन में क्या है एंड में एक मिनट रुकने का time हम consider नहीं करेंगे अगर वैसी situation आई तो यानि कि लास्ट वाले जो 25 किलमेटर हैं वो यह 30 मिनट में ही करेगी तब रुकी ना रुकी उससे कहा है अगर डिस्टेंसी पूरा हो गया तो ठीक है जी 31 मिनट में 25 किलमेटर करती है लेकिन नॉर्मली 30 मिनट में 25 किलमेटर करती है स्पीड पचास किया अगर एंड वाला हमें करवाना पड़े तो जब तक रुकने का टाइम लेना है तब तक यही सिच्वेशन रखेंगे क्लियर है मेरे भाई जो भी बाते बोल रहा हूं दिमाग लगा कर उनको समझने की कोशिस करते रहीएगा हर 31 मिनट में 25 किलमेटर कवर कर डढ लेगी तो 31 मिनट कितनी बार आते हैं यार इस टाइम में इक बार इसको देखे हैं 6 गंटे में कितना मिनट होते हैं 6 to 60 360 360 हो 381, 381, 381, 381, 381 को में डिवाइड कर रहा हूँ, 31 से, याने की, 12 बार आ जाएंगी 31 मिनट पूरी पूरी, उसके बाद 8 मिनट और बचेंगी, ठीक है, तो इंटू 12 कर दो, इस 25 बेचारे को भुखा होता है, यह 4 का, 25, इसको 4 उठा कर दे दोगे, यह 100 बन जाएगा, यहाँ पर रह जाएगा, 3, 4 दे दिया, तो 4 ते बार तीन, तो 300, तो 300 किलोमेटर कर चुकी होगी, अब यह जो 8 मिनट हैं, अब यहाँ पर कई बच्चे खलती करेंगे, 31 मिनट में 25 किलोमेटर करती है, इसी स्पीड को यूज़ कर लेंगे, नहीं, यह जो 1 मिनट एक्स्ट्रा एड़ कर रखिये, यह एड़ कर रखिये, वो चलती तो 50 की ही स्पीड से है, अब यहाँ पर आठ ही मिनट हैं, आठ मिनट में 25 किलोमेटर तो जान नहीं पाएगी, वो 25 कितनी धेर में जा रही है, 30 मिनट में, यहाँ पर रुकने वाली स्पीड के MR, यह आप से थोड़ी ना करोगे, 8 मिनट तो चलती ही रहेगी, 8 मिनट में कितनी दूर जाती है, वो 30 30 मिनट में 25 कलमेटर जाती है, एक मिनट में 25 बटे 30 जाती है, अगर वो चलती रहे तो 8 मिनट में वो इतनी तो चाहिए, तो करते लेते हैं वही, komt चुक के पाच्चू, पाच्चू इंहार ज्यादह है तेज़ होगा है मेरी कालक्रेशन साथ क्यों लिखाए है नोग मिनट में इतनी दूर जा रही है जिरूरत से ज्याद़ तेज होगा इसन तो भाई 30 दूर्ण में 25 किलोमेटर एक में 20 वो टे तीज और नौ मिनट में इतनी इसको मैं पाचू पाचू 25, माच चीके 30, तीन दो नीच है, तीन तीन नो, 15 बटे दो, याने की 7.5 km और जाएगी, 300 और 7.5, याने की 307.5 km जाएगी, clear है? speed of a man is 90 km per hour, after every 24 minutes, he reduces his speed by 5 km, 24 minutes तक चलता है, और 5 km speed कम कर लेता है, फिर 24 minutes तक चलता है, और 5 km speed कम कर लेता है, ठीक है? if he has to travel 173 km, find out the time taken to cover this distance, करने की कोशिस करो, मज़े आ जाएंगे आपर, फीक तरीके से करोगे तो ठीक ठाक, calculation में हो जाएगा, और वाइस, फालत भी calculation है, देखो, पहली 24 minutes, वो कितनी speed से चला, पहली 24 minutes वो चला, 90 km per hour, अगली 24 minutes वो चला, 85 km per hour, इसको दो तरीके से आप कर शकते हो, तरीके, नहीं, एक ही तरीक का बताता हूं, यार, वही फिज़, वही बढ़ी आ रहेगा, इसे तो क्या अबता कितने तरीके, अगली 24 minutes वो चला, 80 km per hour, clear है, situation यही है, आपको situation समझा रहा हूं, जी है, ओके से, तो, यह अपनी speed को 5, 5 km per hour कम कर दे रहा है, 5 km per hour कम कर दी, 5 km per hour कम कर दी, तो इस 85 को एक बार ऐसे देख लो, 90 minus 5, ऐसे देख सकते हो, अंजी सर देख सकते हैं, 90 km per hour, minus 5 km per hour, तो या तो आप यह देख सकते हो, कि 24 मिनट में वो कितनी दूर गया, 24 मिनट में वो इतनी दूर गया,15 में वो इतनी दूर गया, हर एक बार आप एसे निकाल सकते हो, कितने time में कितना distance travel करेगा, 24 بٹे 60-90 पिर अगली बार फिर निकालोगे 24 ب reinvent 60 into 85 या फिर आप यह करलो या फिर आप यह करलो क्या जैसे पहले वाला निकालो 24 बडे 60 into 90 30ती ये 30 रणी 22,ilateral 36 किम्म पहले 24 मिनट में 36 किम्म्म जाप आ रहा है उसके बाद आप पता है क्या करलो जहान से मेरी बात को सुनेगा नहीं समझ में नहीं आएगा उसने अपनी स्पीड को 5 किलोमेटर पर आर कम कर लिया ज्याने कि अगली 24 मिनट तक वो कितनी कम स्पीड पर जाएगा अगली 24 मिनट तक वो 5 किलोमेटर पर आर कम स्पीड पर जाएगा एक साहम्पल देता हूं अगर वह 1 गंटे चलता अगर ओ साथ मिनट चलता एक गंटे चलता 90 की स्पीड पर तो वह कितना डिस्टर स्कावर करता अगली साथ मिनट वह पीच ऐसी की स्पीड पर चलता तो पीच ऐसी डिस्टर EPA कवर करता उसने 5 की स्पीड कम की तो 5 किलोंटर कम चल पाया जो मैं समझाना चाह रहा हूं मिरेको एक बार वर्ड्स फ्रेज करने पड़ेगा मिरेको एक बार सोच नहीं दो मैं आपको कैसे समझाओं जो मैं सोच रहा हूं ओके देखो उसने अपनी स्पीड को कितना कम कर लिया उसने अपनी स्पीड को कम कर लिया 5 किलोंटर पर आर और मैं यह देखना चाह रहा हूं कि उसने अपने डिस्टन्स को कितना कम किया तो डिस्टन्स क्या होता है स्पीड इंटू टाइम तो वह 24-24 मिनट चल रहा है तो 24 म मिनट तक चलता तो वो कितना distance travel कर लेता है एक बार मैं यह देखना चाहरा हूँ तो this is time into speed time आर्ष में हो गया into speed तो पांच बारा बारा दूने 24 दो किलोमेटर पांच किलोमेटर पर आर की speed से वो 24 मिनट में 2 किलोमेटर तेह करश रखता है देकिन यहाँ पर उसने speed को 5 किलोमेटर पर आर कम कर दिया तो 2 किलोमेटर कम चल पाएगा फिर 5 किलोमेटर पर आर कम कर दिया फिर 2 किलोमेटर कम चल पाएगा सिरफ 2 किलोमेटर कम चल पाएगा क्योंकि 24-24 मिनट के बना रखे है न तो मैं यह देख रहा हूँ कि 5 की speed से 24 मिनट में कितना जा सकता है तो फिर उसने 5 की speed कम की तो उतना ही distance कम जा पाएगा तो मैं गहना यह चाह रहा हूँ कि 24-24 मिनट का अलग-अलग निकालने की बजाए 24 मिनट का पहले निकाल सकते हो फिर आप distance देख सकते हो तो 2 किलामेटर कम होगा तो आप करते रहो 36-34 32-30 एक्जेक्ली आपको सिरफ यह लिखना है यह नहीं लिखने है अब तो समझ गए होंगे तो पहली 24 मिनट में ओं कवर करेगा अब यह कवर तो कर रहा है 24 मिनट में कितना निकाला था आपने, 37 निकाला था है न अगली 24 मिनट में कितना कवर करेगा तो यह हरेख 24 मिनट में कवर कर रहा है तो यहाँ पर बार-बार 24 मिनट करने की जरूत नियहां आपको पताऊना चीए तो मुझे कवर कराना है 170 किलमेटर थोड़ी देर में ही कर देगा यह थोड़ी देर में ही करतेगा तो ही टेंट राइल से ही करते रहते हैं एपी यूज करते रहते हैं 30 और 28 यहां तक कितने हो गए 5 हो गए 1,2,3,4,5 और एवरेज है 32,35 यहां तक 160 किलमेटर कवर कर लिया भाई उसने तो मुझे 173 इसके बाद अच्छा आप तो 13 किलमेटर रह गए इसके बाद अगली 24 मिनट तक अगर वो चलता रहता तो वो चला जाता 26 किलमेटर लेकिन मुझे 26 किलमेटर नहीं जाना मुझे तो 160 के बाद 13 किलमेटर जाना है तो 26 किलमेटर के लिए उसको 24 मिनट लगते 26 का अदा 13 किलोमेटर के लिए उसको 12 मिनट लगते है ये नहीं है कि examiner fraction में नहीं दे सकता दे सकता है बट concept check करना इसलिए ऐसी values दी जाती है जान बूज़ के आपको ठीक है? fraction में देंगे वो भी हम कर लेंगे 26 किलोमेटर इतनी कि दो गंटे लगे और उसके बाद 12 मिनट और लगी दो गंटे 12 मिनट में काम हो जाएगा अब यहां पर कई बचे इसको मार देंगे टिक टिक मेरे भाई वो 2.12 अगर दो गंटे 12 मिनट को आप आप ऐसे आर्ष में बदलना चाह रहे हो तो यह होगे 2 आर्ष और इन मिनट को अगर आप आर्ष में बदलना चाह रहे हो तो 12 आप अपन साथ एक पिते पांस का वथेद पॉइन तो 2.2 आर्ष यह मन आ जान पूँज के अप्शिन दिया है एक रिए है इस शिब 105 km away from the sea coast develops a leak which admits 5 metric tons of water in 12 minutes यह दिखने में ऐसा लग रहा हुआ कि भाई ज़ाजवाल equation हो क्या है कुछ भी नहीं है इस equation में कभी भी ऐस equation से डरना नहीं है कि अच्छा समझना है कि भी करना क्या है easy होते हैं generally equation यह ship 105 km away किनारे से 105 km away है डेवलप से लीक which admits 5 metric tons of water in 12 minutes जिसके कारण 12 minute में 5 metric ton पानी आजाता है लीक के कारण अटदा पंप स्थरो 15 metric tons of water in 1 hour जो पंप है वो एक गंटे में 15 metric ton पानी फैंक सका तो देखते हैं जो पंप जो हैं वो एक गंटे में कितना काम कर रहे हैं पंप एक गंटे में 15 metric ton पानी बाहर फैंक देते हैं और जो लीक है वो क्या कर रहा हैं वो बारा मिनट के अंदर 5 metric ton पानी अंदर फैंक देता है एक गंटा इससे कितने गुना है 12,5,60 60 मिनट होते हैं तो पाचू पाचू पच्चिस इसका 25 गुना तो 25 metric ton पानी अंदर आ जा रहा है शिप में add हो जाता है और 15 metric ton बाहर फैंक देते हैं तो टोटल कूल मिला कर 25 माइनस 15 10 metric ton पानी पर आर शिप के अंदर आ रहा है हर गंटे में हर गंटे में 25 अंदर आ रहा है 15 बाहर जा रहा है तो हर गंटे में नेट दस आप आ रहा है एक गंटे में दस में टिक तिन पानी अंदर अगले गंटे में दस में टिक तन पानी अंदर यह बोल रहे है कि अमक西we पानी आ जाए जहाज में तो जहाज डूब जाएगा तो 10 metric ton पाने के लिए एक गंटा लग रहा है तो 70 metric ton पाने के लिए 7 गंटे लगेंगे, 7 गंटे में जहाज डूब जाएगा, जिस हिसाब से मामला चलता है, यह बोल रहे है कि जहाज के average speed क्या हो नीची है ताकि जब वो डूबना स्टार्ट हो तो at least वो कोश्ट पर पहुंच जाए बिल्कुल कोश्ट पर पहुंच जाए तो डूबेगा क्या पिर आज दर्थी में बैठ जाएगा चाहिए वो डूबे हमें क्या हमें तो क्वेशन सौल करना है तो यानि कि 7 गंटे में उसको कोश था दम हुज भी नहीं था तो क्यों डुबना चाहिए यह जिनीं है नगी गुद्व क्या इता चाहिए निप डालें एक हो सकता है हर एक तरह के question है पहले से notion नहीं बनाना कि मैं डर जाओं क्या करूं कि क्या करूं कि बाइक कंजूम 20 ml पेट्रोल पर किलोमेटर 20 ml पेट्रोल खा जाती है हर किलोमेटर में if it is driven at the speed in the range of 25 से 50 km per hour कि speed इस range में 25 km per hour से 50 km per hour कि speed पर दोडाई जाए तो 20 ml तेल खा जाएगी हर किलोमेटर पर and it consumes 40 ml पेट्रोल खा जाएगी किसी भी और speed पर दोडाने में तो कितना पेट्रोल खाएगी एक बाइक अगर in traveling a distance of 50 km if the bike is driven at a speed of 40 km per hour अगर 40 km per hour की speed से बगाई गई है पहले 10 km के लिए 60 की speed पर बगाई गई है कितने देर के लिए अगले 30 km के लिए और 30 की speed पर बगाई गई अगले 30 km के लिए अगले 10 km के लिए ओके जी कोई दिक्कत नहीं है अब देखते हैं देखो 40 की speed पर कितना पेट्रोल खाती है 25 से 50 के बीच में 20 ml खाती है 25 से 50 के बीच में आता है जी यहां पर 20 ml खाएगी 25 से 50 के बाहर 40 ml खाती है यहां पर 25 से 50 के बीच है फिर से 20 ml खाएगी speed 25 से 50 के बीच में हर किलोमेटर का 20 ml खाएगी तो देखो यहां पर भी हर किलोमेटर का 20 ml खा रही है यहां पर भी हर किलोमेटर का तो क्यों नहीं को इकट्थे कर लें 10 km और 10 km 20 km तक पर km 20 ml खाएगी तो 20 x 20 400 ml तो यहां खाजाएगी इन दोनों जगह 30 km तक हर km में 40 ml खाएगी तो 30 x 40 1200 ml पेट्रोल यहां खाजाएगी तो टोटल 1600 ml पेट्रोल खाजाएगी यानि कि 1.6 लेटर कुछ है इस क्वेशन में पेट्रोल है बस ठीक है यह बताओ TCS तवारा पूछा गया question है the distance covered by A in 10 hours, 27 km less than the distance covered by B in 12 hours A ने 10 गंटे में जो distance ट्रेवल किया है वो 27 km कम है जो B ने 12 गंटे में ट्रेवल किया है तो अब हम क्या करें मैं A की स्पीड को मान लेता हूँ 1 km पर आर B की स्पीड को मान लेता हूँ 2 km पर आर किसने distance ज्यादा ट्रेवल किया है सर B ने तो पहले B वाले को लिख लेते हैं B की स्पीड 20 km पर आर रहा है निकिए गंटे में 2 km ट्रेवल कर रही है तो 12 गंटे में 12 B B ने इतना distance ट्रेवल किया 12 गंटे में A ने 10 गंटे में इतना ट्रेवल किया परेन के वीचे में डिफरेंस है 27 दा इस को दाइस कोवड बाई B इन 8 आर्स इस 7.5 km मोर देन दाइस कोड़ बाई A इन 9 आर्स B ने 8 गंटे में जो distance ट्रेवल किया और A ने 9 गंटे में distance ट्रेवल किया B का distance ज्यादा है 87 km ठीक सेम चीज लिए linear equation बनगी solve कर लो A और B आजाएगा कुछा ही इन equation if they start moving toward each other from two ends of the road अगर वो एक दूसरे की तरफ मूग करना start करते है तो इतने distance को इतने देर में कर लेंगे इतने distance को एक दूसरे की तरफ मूग करेंगे तो इनकी speed के sum से cover करेंगे दोनों की speed निकालेंगे एक आद equation में हो सकता है साथ कि सिर्फ sum पहले निकल सकता हो तो صिर्फ sum पहले निकालेंगे हमें individual speed से कोई लेना देना नहي है दोनों की speed का sum निकालेंगे इसको डिवाइड करते हैंगे distance by speed टाइम आजाए निकालते हैं जी कैसे करें एक बार B निकालना एक बार A ठीक है ये कर लेते हैं इन दोनों को same बना देते हूं उपर में कर देता हूं दो गुना बारा दुनी 24 निचे कर देता हूं तीन गुना आठ ती है 24 तो B से तो B गया अब देखो निचे वाले में से उपर वाला गटाएंगे या उपर वाले में से निचे वाला ये उनदा spot decide करते हैं अपने comfort के अनुशा 2 into 10 minus का 20 इन निमे minus का 27 तो क्या बड़े में से चोटा गटाओंगा मैं या पर नहीं मैं चोटे में से बड़ा गटाओंगा क्योंकि minus के हैं ताकि मैं positive चीजे चाहता हूं उपर वाले में से निचे वाला गटा रहे हैं 20 में से minus 27 गटाओंगे तो minus minus plus 7a is equal to 27 दूनी 54 और यह होगा 54 minus 3 से गुना करोगे तो 45 बड़े दो तो यह जाएगा 2 into 54 108 minus 45 by 2 that is equal to इकना हो जाएगा 63 बटे दो यह किस की value है यह 7a की value है तो साथ एकम साथ साथ निमे 63 a की value आगई 9 by 2 हंजी सर a की value आगई तो कहीं पर भी put कर लो b की value आजाएगी कहाँ पर put करूँ तो देखो यहाँ पर तो मैं put करूँगा नहीं 9 9 by 2 इतनी गंदी calculation में करनी नहीं है इफ्रेक्शन ना करें उपर put करूँगा 9 by 2 तो 9 by 2 होएगा तो 2 5 10 है 9 by 2 है 2 5 10 पांस निमे 45 45 45 उदर जाकर add होगा तो इसके अंदर जब 45 add हो जाएगा तो 60 और 12 बहत्र 12 बहत्र आजाएगी तो 12 से divide करूँगा तो b की value आजाएगी 6 अब दोनों एक दूसरे की तरफ आएँगे तो उतने distance को कितनी देर में करेंगे तो 9 by 2 प्लस 6 दोनों की speed के sum से cover होएगा distance तो 2 चिक के 12 12 बारा और 9 21 21 बटे 2 इनकी speed है तो distance बटे 21 बटे 2 इनकी speed distance बटे speed time मिनट्स में पूछ रहे हैं यह आएगा गंटे में तो एक गंटे में 60 मिनट होते हैं yellow यह अपना अंसर है प्वाइंट से 0 गई 21 24 दो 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 नीचे आर्चिके 24 24 इनकीट में बात बन जाएगी क्लियर है क्वेशन में कुछ नया नहीं था उसी understanding के base पर हो रहा था तो इसी question के साथ आपका time and distance कतम हो जाता है आपके arithmetic के अंदर अगर आप मेरे बताएवे order कहना हो सार कर रहे हो किरफ दी आई बच जाता है इसके बाद major topic और कुछ हाई नहीं अगली वीडियो के अंदर मिलता हूं आपसे